हेलो बच्चों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है एकदम मस्त होंगे, जबरदस्त होंगे। क्या हमारी स्क्रीन दिखाई दे रही है? क्या मैं और बीएन सर एकदम मस्त दिखाई दे रहे हैं? साथ में वीडियो एकदम मस्त है, सब कुछ जबरदस्त है। तो बच्चों जल्दी से दिल बना दो, आग बना दो, दिल बना दो, आग बना दो। Hello Mohammad, hello Atul, hello Harshal, hello Tanish. बहुत सही, चार सौ रुपए पहले ही दे दिए। Well done, well done, well done नहीं है। हाँ अरे भैया, तो ओम हम आपसे ये बोलना चाहते हैं, ठीक है भाई, सबसे पहली चीज देखो बच्चों, यहाँ पैसे देने की जरूरत नहीं है, ठीक है ना। मतलब ऑब्वियसली पैसे किसे नहीं अच्छे लगते, सभी को अच्छे लगते हैं, लेकिन प्लीज ऐसा करने की जरूरत नहीं है ओम, प्लीज, ठीक है भाई। हाँ बिल्कुल सही ओम, हम आपकी बात बिल्कुल समझ रहे हैं। बीएन सर आपको ऐसे चैप्टर पहले करा देने हैं, ठीक है।
अरे <laughs> नहीं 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 सर, ये modern physics है, बढ़िया सेगमेंट है। देखो बच्चों, JEE mains के पॉइंट ऑफ व्यू से इस साल modern physics सबसे आसान हिस्सा होने वाला है, क्योंकि modern physics से बहुत सारा सेगमेंट हटा दिया गया है। जैसे अगर हम बात करें न्यूक्लियाई का, तो न्यूक्लियाई में जो पूरा दो घंटे का मेजर कंटेंट होता था पढ़ने पर, पढ़ाने पर लगता था आपका रेडियो एक्टिविटी, पूरा alpha beta gamma decay half life full life सब हटा दिया गया। Activity of radio active substance सब हटा दिया गया।
हाँ, हाँ,
आप एटॉमिक स्ट्रक्चर की बात करते हैं तो वहां से डेविएशन जर्मर हट गया, तो मेजर मेजर पोर्शन हट गया।
हम्म,
अगर आप इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस में जाएंगे तो बहुत थोड़ी सी थ्योरी है और लॉजिक गेट से इतने ही पढ़ने हैं। तो मैं आज पूरा फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट से शुरू करूंगा सर, और सेमीकंडक्टर्स के लॉजिक गेट पर लाकर पूरा modern physics खत्म करूंगा।
हम्म, सही है सर।
ठीक है सर।
तो बच्चों यार ये बताओ कि कल, कल का लिमिट और कंटिन्यूटी का सेशन देखने के बाद सुबह तुम लोग टाइमली उठ गए थे कि नहीं उठ गए थे टाइमली? मेरे ख्याल से टाइमली एकदम उठ गए होगे, टाइमली उठ गए थे। हाँ आशीष आप आ गए हो, thank you so much for coming. हम दोनों अच्छे लग रहे हैं ना, हम दोनों अच्छे ही लग रहे होंगे। दो, दोनों आजकल इतने ज्यादा वन शॉट ले रहे हैं। देख रहे हो मेरी गर्दन की क्या हालत है, इसको खोलते ही ठंड लगती है और ठंड होते ही पूरा मेरे दर्द होता है।
दानिश का डाउट है सर कि बेसिक से पढ़ा दीजिएगा। अरे भैया बेसिक से पढ़ाएंगे, इतना बेसिक से पढ़ाएंगे कि हम कह रहे हैं आप मॉडर्न का एम बिना जानते रहिए तब भी आपको पूरा मॉडर्न सिखा देंगे।
बिल्कुल बेटा, हर चीज देखो यहाँ बेसिक सही हो रही है, आप देख रहे हो। और मेन चीज जानते हो क्या है? मेन चीज ये है कि हम लोग देखो कोशिश क्या कर रहे हैं। मेन चीज हमारी कोशिश देखो, कोशिश ये कि यार जानते हो हमारे लिए आसान होता है कि हम एक एक टॉपिक एक बार में लेके जाएं। हमारे लिए आसान होता है कि हम वन शॉट के नाम पे चार घंटे में कोई, कोई टॉपिक खत्म कर दें। ऑब्वियसली खत्म कर सकते हैं, क्योंकि देखो तुम हमसे, हम पे ट्रस्ट करते हो, तुम हमसे प्यार करते हो, तो हम यार कुछ भी कराएंगे तुम्हें ये तो हमेशा अंदर रहेगा नहीं यार सर हमारे साथ गलत नहीं कर सकते, पर हमें पता होगा हम आपके साथ गलत कर रहे हैं। तो भैया देखो हम लोग कोशिश ये कर रहे हैं कि आपके लाइक मैक्सिमम चैप्टर्स लेके आ जाएं एक बार में, और उससे सब कुछ पढ़ाते हैं, फिर चाहे सेशन दस घंटे जाए चाहे बारह घंटे जाए।
बारह घंटे जाए, बिल्कुल।
तो और, और सर उसमें जानते हैं फायदा क्या होगा? फायदा ये होगा कि अगर मानिए कोई भी टॉपिक, मैं सर मैथ्स का इसलिए मैथ्स की बात ले लेता हूँ, मानो मैं लिमिट्स अलग लेके जाता, कंटिन्यूटी डिफरेंशिएबिलिटी में अलग लेके जाता, लिमिट सात घंटे में कराता, उसे सात घंटे में करा था, फिर सर फिर हमें लग जाते सर टोटल चौदह घंटे। अभी क्या है सर कि हमने सर वहीं से तीन घंटा बचा लिया कि ग्यारह घंटे हमने एलसीडी कर लिया।
बचा लिया। बिल्कुल सर।
आप समझ रहे हो? तो बच्चों हमें देखो टाइम बचाना होता है कि अब देखो जो टाइम कम बचा है, हम भैया बहुत डिटेल्ड नहीं पढ़ सकते, लेकिन फिर भी हम बेसिक से पढ़ सकते हैं और हम वैसे पढ़ सकते हैं जैसा पूछा जाए, हम अपने सारे डाउट्स बेटा दूर कर सकते हैं। हाँ, कुछ हम लोग प्रूफ हटा सकते हैं जो हमारे काम की नहीं है, और जो काम की है तुम मना करोगे तब भी हम बताएंगे।
नहीं।
तो बेटा यही चीज है कि जानते हो अब ये जो रिमेनिंग टाइम है, आपको बस अपने आप से वादा ये करना होगा, जैसा मैं हमेशा कहता हूं कि यार अब चाहे कुछ भी हो जाए, कैसा भी हो जाए, कुछ भी हो जाए, एक मिनट बच्चों रुकना जरा, यहाँ पे कुछ आ गया है। हाँ, तो भैया ये हम आपसे बोलना चाहते हैं, देखो भैया चाहे कुछ भी हो जाए, कैसा भी हो जाए, बेटा आप झुकोगे नहीं, समझे ना, बिल्कुल नहीं झुकना है।
हाँ हाँ।
जो भी बेटा रिमेनिंग टाइम है इसमें आपको ना किसी भी तरह, किसी भी तरह, देखो यार पढ़ने के तरीके दो होते हैं। पहली चीज, अगर आपको चैप्टर आता है, ठीक है, अगर पूरा चैप्टर आता है तो आपको वन शॉट देखने की कोई जरूरत नहीं है, ठीक है ना।
जरूरत नहीं, बिल्कुल।
उस टाइम आपको क्या करना है, आप सुबह साकार सीरीज में आ जाओ, डेढ़ घंटे में मोस्ट एक्सपेक्टेड पीवाईक्यूज कर लो। अगर भाई साहब आपको कोई चैप्टर नहीं आता तब वन शॉट तो देखना ही कोई ऑप्शन ही नहीं है। यूट्यूब में कोई भी भैया दीदी आके बताते रहे कि वन शॉट बेनिफिशियल नहीं होता, ये बेनिफिशियल नहीं होता, वो नहीं बेनिफिशियल होता। यार एक चीज बताओ, अगर तुम चार से पांच घंटे में आप कोई टॉपिक पढ़ते हो, उससे पचास चीजें छुड़वा दी जाएं, इससे अच्छा आप भैया थोड़ा थोड़ा उस टॉपिक में डबल टाइम दे दो, नौ घंटे दे दो, दस घंटे दे दो। नौ या दस घंटे देने से भैया आपका देखो फायदा क्या होगा, आपका फायदा ये होगा कि एटलीस्ट आपने वो चैप्टर पूरा पढ़ा होगा, उससे कुछ भी आ जाए आप भैया कर तो लोगे। मेरी बात समझ रहा हो? और बच्चों मैं बार बार कह रहा हूं पैसे देने की जरूरत नहीं है, बच्चे यहाँ पे पैसे दे रहे हैं।
और मुझे तो मुझे तो लग हाँ बिल्कुल, ये ये बच्चे यार, ये तुम लोग मत करो यार, पैसे वैसे मत दो यार, ठीक है, अपने पैसे मत बर्बाद करो।
<laughs> हाँ प्लीज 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 ऐसा मत करो।
ये बहुत थोड़े थोड़े पैसे हैं जो तुमको बहुत मेहनत से और बहुत एफर्ट्स के मिलते हैं, तुम्हारे अपने पर्सनल एक्सपेंस के लिए मिलते हैं, तो उनको सही तरीके से यूटिलाइज करो, पेपर पेन खरीदो, ऐसे यहाँ पैसे मत दान करो।
हाँ और, और, और वही हाँ हाँ यहाँ पे पैसे मत दो। और पहली चीज, हमें तुमसे पैसे लेने होंगे तो हम बैच लॉन्च कर देंगे, तो हम, <laughs> हम देखो हम यूट्यूब में नहीं आएंगे, ठीक है ना।
हाँ बिल्कुल बिल्कुल, हाँ
तो हम यूट्यूब में आए तो देखो भैया फ्री पढ़ाने आए हैं, ठीक है।
हाँ बिल्कुल सर,
हाँ भैया भारत माता की जय, जय श्री राम। हाँ नरेश प्रसाद एओडी की आप बात कर रहे हो, एओडी हम आपको करा देंगे। तो बच्चों देखो टाइम वेस्ट नहीं करते हैं, ठीक है ना। तुमने हमें तुमने हमें पाँच सौ रुपए दे दिए हैं, तो इन पाँच सौ रुपए का प्रॉपरली यूटिलाइजेशन कर सकते, पिज्जा इज्जा मंगा लेते हैं, ठीक है।
बिल्कुल बिल्कुल, आप <laughs> मंगा लीजिए, खा लिया जाएगा बीच क्लास में।
<laughs> पिज्जा इज्जा खा लिया जाएगा। तो बच्चों बस ऐसे भी बढ़िया से पढ़ाई करो। और अंशु प्लीज यार ड्यूरेशन शुरू से ना पूछा करो यार, थोड़ा जानते हो हम लोग हर्ट हो जाते हैं, हमें लगता है यार जानते हो हमारा दिमाग वहीं पे चलाता है, अच्छा बच्चे को शॉर्ट नहीं पढ़ाना है, तो हम अपना हम अपना हम जानते हो पढ़ा रहे होते हैं ना, बैक ऑफ द माइंड हमें टेंशन हो रही होती है।
हाँ
तो भैया प्लीज हम जब चालू करें प्लीज ड्यूरेशन ना पूछो, प्लीज ये ये बिल्कुल ना पूछो कि कितने बजे लेक्चर एंड होगा। आप ये बस पूछ लो सर बेसिक से कराओगे, टीचर बोल देगा यस। आप ये पूछ लो क्या सर मैक्सिमम सवाल कराओगे, हम देखो सारे सवाल तो ऑब्वियसली नहीं करा सकते, इतने तीन चार हजार सवाल हम कहां से कराएंगे। सर आप मैक्सिमम सवाल कराओगे, सारे इंपॉर्टेंट सवाल कराओगे, सर सारे एक्सपेक्टेड सवाल कराओगे, मोस्ट रिपीटेड सवाल कराओगे, हम यहां पे यस बोल देंगे। पर ये ना पूछो सर कितना ड्यूरेशन का होगा।
ये तो ये तो सर जब हम अपनी स्लाइड्स बनाते हैं ना, तो स्लाइड्स बनाते समय ये ध्यान रखते हैं कि कैसे पीवाईक्यूज के साथ अपनी स्लाइड प्रिपेयर करी जाए कि पूरा कंटेंट भी कवर हो जाए, सारे क्वेश्चंस भी लग जाएं।
हाँ
अब सोचो आज की स्लाइड में कुछ नहीं कुछ नहीं, मैं अपने सात आठ नौ घंटे जो भी मैं आपको MODERN PHYSICS पढ़ाने वाला हूं उसमें कम से कम मैं आपको डेढ़ सौ से दो सौ सवाल कराने वाला हूं।
डेढ़ सौ से दो सौ क्वेश्चन करने का मतलब समझ रहे हो पूरा मॉडर्न कवर हो गया भाई, कुछ बचा ही नहीं, कोई कॉन्सेप्ट ही नहीं बचा। हम कोशिश करते हैं कि रिपीटेड कॉन्सेप्ट के क्वेश्चन कम हो जाएं, हर क्वेश्चन नए नए कॉन्सेप्ट का हो ताकि बच्चे तक सारी चीजें पहुंच जाएं। बस आपको ईमानदारी से एफर्ट लगा के फोकस्ड रह के पूरा सेशन खत्म करना है। सेशन खत्म कर ले गए, एफर्ट डाल ले गए, शुरू से लेके लास्ट तक यहाँ टिके रह गए तो भैया कल्याण हो जाएगा, ये गारंटी हमारी है। और वो हम अपना और तो सब छोड़ दीजिए सर, हमने बैच में क्या पढ़ाया है वो सब छोड़ दीजिए, हम आपको कह रहे हैं कि आपका जेई मेंस का एग्जाम होगा, जितना वन शॉट करा दे रहे हैं, जिन जिन चैप्टर्स का वन शॉट करा दे रहे हैं उन चैप्टर्स के बाहर से आपके जेई मेंस में कुछ नहीं आएगा, ये गारंटी है हमारी।
बिल्कुल सही, बिल्कुल सही,
वहीं लाके जैसे पेपर खत्म होगा ना, पेपर निकल के आएगा, उसी पेपर की एनालिसिस हम आपको अपने यूट्यूब के वन शॉट से करवा देंगे कि देखिए करे कराए क्वेश्चन आए हैं आपके पेपर में, ठीक है।
बिल्कुल वही चीज है। और, और, और बच्चों देखो यार, एक चीज और मैं बोलना चाहूंगा, जब हम ये, ये, ये बोलते हैं ना कि हमारे, हमारे से ही आएगा, जो हम पढ़ाएंगे वैसे ही आएगा, तो इसका मतलब कुछ लोग ना मिस इंटरप्रेट करते हैं कि हाँ भाई हमसे पढ़ोगे तो सेलेक्ट हो जाओगे।
नहीं नहीं नहीं, ये
मैं तुम्हें क्लियर चीज बोल रहा हूँ यार, देखो हम क्या आपको भगवान ही पढ़ाने आ जाएं, वैसे भगवान किसी के पास आ जाए तब तो सारे ही काम बन जाते हैं, लेकिन मैं बोलना चाहूंगा भगवान ऐसे है नहीं कि किसी को भी कोई चीज़ फ्री में दें, ठीक है। जीवन का कुछ रूल होता है, हम बस इतना बोल सकते हैं हम जो पढ़ाएंगे उसी से आएगा, हम जो कराएंगे वही आएगा, हम जो जो चीज़ कराएंगे उससे बाहर कुछ नहीं आएगा। लेकिन हम ये नहीं बोल सकते कि तुम हमसे पढ़ के ही रैंक ले आओगे, नहीं भैया, नहीं नहीं। और हाँ, हम जो समझाएंगे समझ में भी आएगा, सब कुछ हो जाएगा।
ये तो ये तो निश्चिंत है सर, इसके लिए तो निश्चिंत रहे बच्चे,
लेकिन, लेकिन जो मेन चीज है सर, मेन, मेन चीज ये है कि यार पढ़ना तुम्हें पड़ेगा, तुम्हें जागना पड़ेगा, तुम्हें कलम चलाना होगा। तो भैया इस वक्त सारे हेटर से दूर हो जाओ, जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज है, सारे हेटर से, सारे अपने फेवरेट लोगों से भी दूर हो जाओ। इस वक्त आपका बेटा कोई फेवरेट टीचर नहीं होना चाहिए कि भैया कोई आपका फेवरेट टीचर है वो कोई अनइम्पॉर्टेंट टॉपिक पढ़ा रहा है तब भी आप पढ़ने आ जाओ। सिंपल चीज बता रहा हूं, अगर हम कोई अनइम्पॉर्टेंट टॉपिक पढ़ाए आपको पढ़ने की कोई जरूरत नहीं है।
जरूरत नहीं, बिल्कुल कोई भी पढ़ाएंगे पढ़ने की जरूरत
ये एक्स वाई जेड कोई भी पढ़ाए, कोई भी पढ़ाए, आ, ये नहीं कि नहीं हमारा फेवरेट टीचर है, अब वो आपको दस घंटे में अगर ऐसा कोई टॉपिक करा रहा है जिससे भैया कोई सवाल ही नहीं आना है, तो आप अपना करियर क्यों वेस्ट कर रहे हो यार। घर में रोटी नहीं होगी वो टीचर देने नहीं आएगा, हम नहीं भैया आपको रोटी देने आएंगे आपके घर में अगर कोई चीज नहीं होगी। मेन चीज है जो टीचर पढ़ा रहा है उसका वेटेज कितना है, जो टीचर पढ़ा रहा है उसने सर क्या क्या चीजें पढ़ाई हुई हैं, जो, जो टीचर पढ़ा रहा है उसने ऑफलाइन में कितने साल दिए हुए हैं, इंपॉर्टेंट ये है। तो भैया ये चीज ध्यान दो, जहां आपको बहुत ज्यादा वेटेज की चीजें दिखें, जैसे आज आपको बीस नंबर का वेटेज दिख रहा है, तो भैया यहां पे तुरंत डेडिकेशन के साथ शुरू से लेकर आखिरी तक लग जाओ, क्योंकि यार जो सवाल आएगा जेई मेंस में जानते हो बहुत ज्यादा टफ सवाल नहीं आ जाएगा कि इतना ज्यादा टफ सवाल आ गया, इतना ज्यादा टफ सवाल आ गया, तुमसे हुआ ही नहीं। भैया जो कराएंगे, देखो यार फिजिक्स का सर पेपर ईजी और मीडियम ही आता है, क्या मैं सही बोल रहा हूं?
हाँ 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 बिल्कुल बिल्कुल, एक आध क्वेश्चन छोड़ दीजिए रेयरेस्ट ऑफ रेयर, तो वो तो उतना ऑप्शन तो हमको जेई मेंस दे रही है कि पांच सवाल छोड़ दो भाई,
ईजी मीडियम आता है, हाँ बिल्कुल सही, बिल्कुल सही, बिल्कुल सही। तो देखो यार वही,
तो कुछ सवाल छोड़ने भी तो हैं। और कौन सा हमको पच्चीस में से पच्चीस करना है, हम अपने सिलेक्शन के लिए युद्ध लड़ रहे हैं कि हमको दो सौ नंबर चाहिए, मतलब मोटा मोटा हिसाब किताब ऐसे लेके चलना है कि हमारा अठारह उन्नीस अठारह उन्नीस अठारह उन्नीस क्वेश्चन का पर सब्जेक्ट से एवरेज मेंटेन हो जाए, और वो हम करा देंगे, वो हम करा देंगे आपको।
हाँ हम्म, हाँ, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। तो बच्चों देखो यार, बस आपको ये चीज ध्यान देनी है कि यार आज देखो बीस नंबर मिलने वाले हैं, तो जानते हो जीवन का सारा काम दूर कर दो आज भैया। Every one and everything and every other chapter can wait.
पर 20 नंबर आपका वेट नहीं करेंगे। और ये 20 नंबर हम ऐसा नहीं करेंगे साढ़े तीन चार घंटे में आपको करा देंगे, जितना रिक्वायर्ड है उतने में ही कराएंगे। और सर मेरे ख्याल से 8-9 घंटा मैक्सिमम, 8-9 घंटा मैक्सिमम बच्चों, 8-9 घंटा।
मैक्सिमम सर, मैक्सिमम मैक्सिमम
तो ब्रदर एंड सिस्टर्स, ठीक है भाई, ये एकदम भैया कमर की पेटी बांध लो, पीठ सीधी कर लो, मुंडी ऊपर कर लो, वही।
मान लीजिए और बोलिए भारत माता की जय और शुरू करते हैं अपना तांडव, ठीक है।
और एक चीज और इसमें सर बच्चे मुझसे पूछ रहे हैं कि सर आप संजीवनी वापस कब रिज्यूम करो? बेटा करेंगे, अभी आप समझ रहे हो, बिकॉज, अ, मतलब जानते हो संजीवनी वाले बच्चे भी अगर कोई हम क्लास इलेवेंथ का टॉपिक यहाँ कराते हैं बेटा यहाँ से कवर कर सकते हो। जैसे कि कल मैं कोनिक सेक्शन लेके आने वाला हूँ 4 बजे, आपने स्ट्रेट लाइन सर्कल मुझसे पढ़ा हुआ है तो कल कोनिक सेक्शन वहां से बेटा कवर कर लो, क्योंकि देखो यार हमारे पास बहुत ज्यादा लोड है, बहुत ज्यादा लोड है, हम वन शॉट भी ले रहे हैं
हम खुद चाहते हैं कि कैसे इनको संजीवनी पूरी तरह से समाप्त कर दिया जाए, बट थोड़ी थोड़ी चीजें रह गई हैं, बहुत थोड़ी थोड़ी चीजें रह गई हैं, उसको भी हम जल्दी कर कर आगे खत्म कर देंगे, चिंता मत करो।
और वो कराएंगे, वो कराएंगे, हाँ वो भी करा देंगे, लेकिन हाँ आपको बेटा
आपके ग्यारहवीं के एग्जाम्स के पहले तो हम लोग करा ही देंगे सर, ठीक है। हाँ ठीक है सर, तो बोला जाए भारत माता की जय और शुभारंभ किया जाए सर।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, चलिए बिल्कुल सर। एक चीज और बोलना है बच्चों, जय बाबा की, love you all, tata bye bye. मिलते हैं सुबह 9 बजे का कल मेरा सेशन है 9 बजे साकार में।
हाँ साकार का
तो बच्चों कल 9 बजे मुझे क्या पढ़ाना है, हाँ कल बच्चों 9 बजे मैं स्ट्रेट लाइंस की आपको मोस्ट एक्सपेक्टेड सवाल करा रहा हूँ। And second thing is this, मैं आपको, आ, शाम को क्या लेके आ रहा हूँ, देखा मैं बहुत थका हूँ क्योंकि कल मैंने बहुत पढ़ा है, सुबह से मैं क्रैश कोर्स हर जगह क्लास ले रहा हूँ और अभी भी बहुत ज़्यादा क्लासेस मुझे लेनी है। तो एओडी नहीं सर, कल मैं कोनिक सेक्शंस लेके आ रहा हूँ, पैराबोला एलिप्स हाइपरबोला 0 से हीरो तक कंप्लीट पढ़ा दिया जाएगा।
एओडी लेके आ रहे हैं क्या कल आप शाम में? अच्छा ओके, उधर कोऑर्डिनेट में आपने ठीक ठाक पढ़ाई दिया था।
वो, वो करा, 3 चैप्टर हो गए थे, pair of straight line, circles and straight lines, ठीक है।
अरे बहुत बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया।
तो भैया बीएन सर के साथ लग जाओ बढ़िया से, इससे ज्यादा आपका टाइम वेस्ट नहीं करेंगे, ठीक है। चलो भाई, तो कैप्टन अमेरिका बाय बाय जाता है, love you all, tata bye bye.
चलो बच्चों बोलेंगे भारत माता की जय। चलिए भैया, चलिए भैया, एकदम जहां जहां जिस स्थिति परिस्थिति में बैठे हैं वहां से एक बार चिल्ला के बोलेंगे भारत माता की जय। क्यों भैया? क्योंकि हम अपने देश से बहुत प्रेम करते हैं, हम अपना भविष्य बनाएंगे तो हमारे देश के भविष्य का निर्माण होगा। हम किसी भी तरह से अपने देश के भविष्य के लिए कंट्रीब्यूट करें, उससे बड़ा प्रेम और उससे बड़ी सेवा कुछ हो नहीं सकती। ठीक है भाई। अच्छा, ज्ञानपाल जी कह रहे हैं थोड़ा हिंदी में पढ़ाना आज, प्लीज प्लीज प्लीज। अरे भाई बिल्कुल हिंदी में पढ़ाएंगे, हिंदी ही बोलेंगे, काहे चिंता कर रहे हो। थोड़ा टर्म वर्म छोड़ दिया जाए तो पूरा हिंदी में पढ़ाएंगे, पूरा हिंदी में बोलेंगे, हिंदी में भौकाल काटेंगे। चलो भाई तो शुरू करते हैं आज का सेशन। भैया हमारा आज का पूरा modern physics का ये जो सेशन है इसको हमने चार पार्ट में डिवाइड किया हुआ है। आपको बता दें चार पार्ट कौन कौन सा है। पहला है फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट, दूसरा है आपका फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट एंड आपका डी ब्रॉगलीज हाइपोथेसिस, पूरा एक पार्ट में कवर करेंगे जिसको डुअल नेचर ऑफ मैटर कहा जाता है। उसके बाद एक हिस्सा एटम्स है, एक हिस्सा न्यूक्लियाई है और आखिरी हिस्सा है आपका सेमीकंडक्टर डिवाइसेस, ठीक है, जिसमें हम लॉजिक गेट्स पर जाकर अपना इस सेशन को अंत करेंगे। तो भैया मन लगा के ईमानदारी से फोकस के साथ शुरू हो जाइए। पूरा मॉडर्न आपको 20 नंबर दिलाएगा। एक सवाल फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट से, एक सवाल आपका डुअल नेचर से।
आपका जो डी ब्रॉगली हाइपोथेसिस है, एक सवाल एटम से, एक सवाल न्यूक्लियाई से और एक सवाल आपका लॉजिक गेट से पूछा जाएगा। हो सकता है सेमीकंडक्टर से दो सवाल भी आ जाए, तो सेट सेट के ऊपर डिपेंड करेगा। ठीक है भाई, चलो भाई आ जाओ, शुरू करते हैं भैया, शुरू करते हैं भैया कहानी को और देखते हैं अपना सबसे पहला हिस्सा photo electric effect and de Broglie hypothesis. Photo electric effect की बात करी जाए तो समझिएगा, फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट की बात करी जाए तो समझिएगा सर क्या होता है फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट। नाम सुने होंगे सर फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट का, फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट का नाम सुने होंगे। इसका नाम फोटो इलेक्ट्रिक क्यों पड़ा? अगर आप फोटो को समझेंगे ना तो इसका नाम होता है फोटोन, जिसको लाइट पार्टिकल कहा जाता है। क्या कहा जाता है? Light particle. जब ये किसी मेटल सरफेस के ऊपर गिरता है तो ये उस मेटल सरफेस से इलेक्ट्रॉन्स को बाहर निकालने की कैपेसिटी रखता है। तो फोटॉन्स का इलेक्ट्रॉन्स के साथ क्या इफेक्ट है, इसकी पूरी एनालिसिस बेटा जी हम करने वाले हैं फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट में। मतलब फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट की शुरुआत हम करने वाले हैं एक वर्ड से जिसका नाम है फोटोन। इस वर्ड तक पहुंचने में हमको लगभग सौ साल लग गया था, समझ रहे हैं। न्यूटन से लेकर आइंस्टाइन तक आने के दौर में हम सौ साल में एक कंक्लूजन पर पहुंचे और हमने कहा कि लाइट ना तो पार्टिकल है ना तो वेव है, ये पार्टिकल भी है और वेव भी है, म्यूचुअली एक्सक्लूसिव है। कभी आपको मौका देखकर पार्टिकल की तरह दिखाई देगा, कभी मौका देखकर आपको यही फोटोन वेव की तरह दिखाई देगा, जिसको वेव फ्रंट के नाम से जाना जाता है। तो शुरुआत कहां से होती है, इसकी नींव कहां से रखी जाती है? लाइट की एनालिसिस शुरू होती है सबसे पहले अपने मोस्ट पॉपुलर साइंटिस्ट जिनका नाम था न्यूटन। सब लोगों ने न्यूटन का नाम सुना होगा। सर अलग से पीवाईक्यू करने हैं या सिर्फ वन शॉट के क्वेश्चंस? वन शॉट के क्वेश्चन कर लो, सब हो जाएगा बेटा जी। ठीक है रियान खान, स्पैम नहीं कि स्पैम नहीं करेंगे, अब मन लगा के फोकस के साथ पढ़ाई करेंगे भैया। तो basic hypothesis about light, light के बारे में, फोटोन जो लाइट बना बाद में जाकर लाइट पार्टिकल बना, उसकी सबसे पहली शुरुआत करी थी न्यूटन ने। न्यूटन ने न्यूटन ने एक थ्योरी दी जिसका नाम रखा Newton's corpuscular theory of light. Newton कहे कि लाइट एक पार्टिकल है और उस पार्टिकल का नाम कॉर्पसल है। क्या नाम है उस पार्टिकल का? नाम कॉर्पसल है भैया। अरे बहुत बढ़िया। और एक पूरी थ्योरी थ्योरी दे दी कॉर्पस्कुलर थ्योरी ऑफ लाइट। और बहुत समय तक लोग न्यूटन को फिजिक्स का भगवान, फिजिक्स का देवता समझते थे। तो भैया फिजिक्स का श्री कृष्ण था न्यूटन, जिसने लगभग हर जगह अपना अपना रोल निभाया, हर जगह उसने बहुत बढ़िया बढ़िया चीजें दी, बहुत अच्छे अच्छे बेस रखे। हाँ वो अलग बात है कि कई जगह न्यूटन के बेस पूरी तरह से बेसलेस हो गए, वो एक अलग बात है। बट न्यूटन ने एक सोचने का नजरिया दिया, शुरुआत करने का नजरिया दिया कि आप लाइट को कैसे सोच सकते हैं। तो सबसे पहले लाइट को सोचा गया कॉर्पसल नाम के पार्टिकल से, और इसका कहा गया इसको this light is a particle made up of corpuscle. ठीक है, इतनी कहानी आई। उसके बाद एक बढ़िया साइंटिस्ट थे जिनका नाम था हाइजन, और हाइजन ने कहा नहीं भैया लाइट पार्टिकल नहीं है, लाइट एक वेव है। लेकिन न्यूटन का इतना भौकाल था उनके समय पर, न्यूटन का इतना ज्यादा भौकाल था उनके समय पर कि किसी ने हाइजन को भाव ही नहीं दिया, किसी ने हाइजन को कहा ही नहीं कि नहीं भैया छोड़ो हटाओ, तुम वेव कह रहे हो कहो, हम न्यूटन की बात मानेंगे। लेकिन उसके बाद फिर एक साइंटिस्ट आया जो बहुत दमदार चल रहा था अपने फिजिक्स के दौर में, और उसने कहा मैक्सवेल्स इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव थ्योरी दी। उसने कहा light is an electromagnetic wave जिसके दो हिस्से हैं, एक हिस्सा है इलेक्ट्रिक फील्ड और एक हिस्सा है मैग्नेटिक फील्ड। दोनों एक दूसरे के परपेंडिकुलर फेज में वाइब्रेट करते हैं और एनर्जी जो है वो उसके परपेंडिकुलर एक एंड से दूसरे एंड चली जाती है। लाइट की बात हो गई, लाइट का इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव थ्योरी आया तो लोगों ने हाइजन को थोड़ा सम्मान दिया। हाइजन की बातें लोगों ने सुनी, हाइजन की थ्योरीज लोगों ने पढ़ी और फिर कहा कि नहीं हाइजन गलत नहीं था, हाइजन ने सही कहा था। फिर एक दौर तक हम लोग लाइट को वेव मानते रहे, वेव मानते रहे, वेव मानते रहे। फिर एक साइंटिस्ट आता है मैक्स प्लैंक, और ये एक इफेक्ट दिखाता है जिसका नाम होता है ब्लैक बॉडी रेडिएशन। ठीक है, ब्लैक बॉडी रेडिएशन को जब ये एक्सप्लेन करता है तो ब्लैक बॉडी रेडिएशन को वेव नेचर से एक्सप्लेन ही नहीं करा जा पा रहा था। वेव नेचर यहां ब्लैक बॉडी रेडिएशन को जस्टिफाई ही नहीं कर पा रहा था। एनर्जी का रेडिएशन का एब्जॉर्प्शन और रेडिएशन का एमिशन अपने वेव नेचर से जस्टिफाई नहीं हो पा रहा था। जब जस्टिफाई नहीं हो पा रहा था तो लोग मानने लगे कि लाइट क्या है, लाइट एक पार्टिकल है, और उस पार्टिकल का नाम क्या है, उस पार्टिकल का नाम, उस पार्टिकल का नाम बेटा जी फोटॉन है। लेकिन इन सब के बाद एक महारथी पैदा होता है और वो कहता है ना भैया, लाइट समय के हिसाब से पार्टिकल भी है और समय के हिसाब से वेव भी है। और उसने कहा de Broglie's hypothesis. De Broglie hypothesis आया तो जो जो अपने मैक्स प्लैंक भाई साहब फोटॉन फोटॉन पार्टिकल का नाम लेकर गए थे, इसने कहा अच्छा चलिए लाइट एक पार्टिकल है जिसका नाम फोटॉन है, अगर वो फोटॉन है तो उसका अपना मोमेंटम है that is equal to h by lambda. Momentum कैसा नेचर है सर? मोमेंटम तो पार्टिकल नेचर है। अच्छा सर बहुत बढ़िया। वेवलेंथ कैसा नेचर है सर? वेव नेचर है। ओ हो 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 ओ हो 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 हो, क्या बात है भैया, क्या बात है भैया। तुरंत एसोसिएट कर दिया पार्टिकल नेचर को किसके साथ? वेव नेचर के साथ। उसके बाद कहा कि अगर ये पार्टिकल दौड़ रहा है तो इस पार्टिकल का अपना कुछ एनर्जी भी होना चाहिए, और उस एनर्जी को भी उसने एक्सप्लेन किया that is equal to H C by lambda. अरे भाई साहब this is known as energy of photon. Clear है? मौका देखकर यही फोटॉन की एनर्जी पार्टिकल की तरह ट्रीट करी जाएगी, मौका देखकर यही एनर्जी किसकी तरह ट्रीट करी जाएगी? वेव की तरह ट्रीट करी जाएगी। ठीक है, तो जो सबसे पहला हिस्सा है जिसमें हम बात करने वाले हैं emission of electron from metal surface, photons के उस मेटल सरफेस से गिरने की वजह से वो उसका पार्टिकल नेचर है, जिसको वेव नेचर अच्छे से एक्सप्लेन नहीं कर पा रहा था या कर ही नहीं पा रहा था। क्यों नहीं कर पा रहा था, क्या समस्याएं हो रही थी, वो सब हम समय के साथ जैसे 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 आगे बढ़ेंगे बहुत बढ़िया से डिटेल में सीखते हुए आगे बढ़ेंगे।
ठीक है, आशीष कुमार कह रहे हैं काश ये सब इंडियन साइंटिस्ट ने दिया होता तो आज यहां रमेश महेश होते, इजी एकदम। हाँ बेटा चलो, वैसे हम आपको बता दें आशीष कुमार जी की ये जितनी ये सब कहानी देख रहे हैं ना, ये सब कहानी हमारे शास्त्रों में बहुत पहले लिखी जा चुकी है। हम लोग बहुत एडवांस थे, ये लोग बहुत बाद में आए, ठीक है। तो लेकिन अभी अपने को जो फिजिक्स हमारी किताबों में है उसके हिसाब से पढ़ना है, समझना है। अदरवाइज किसी दिन हम आपको इंडियन और इंडियंस की फिजिक्स के बारे में बताएंगे। जब यहाँ, जब अपनी यहाँ जब मानव सभ्यता का निर्माण हो रहा था वेस्टर्न कल्चर के हिसाब से, ठीक है, उसके पहले हम आसमान में विचरण करते थे। चलिए छोड़िए, ये सब बात की बातें हैं, इसको हम बाद में डिस्कस करेंगे, ठीक है। चलिए भाई, तो अब हमारे पास बात आती है किसकी, अब हमारे पास बात आती है फोटॉन की। क्या होता है सर ये फोटॉन? सर फोटॉन और इस फोटॉन की क्या कैरेक्टरिस्टिक है? अगर हम फोटॉन की बात करें तो हमको दो बातें क्लियर हो गई हैं कि इस फोटॉन का अपना मोमेंटम है that is equal to h by lambda, इस फोटॉन की अपनी एनर्जी है that is equal to h c by lambda joule, ठीक है। ये फोटॉन मौका देखकर वेव होता है, ये फोटॉन मौका देखकर पार्टिकल होता है, ठीक है। वैसे डिफाइन किया, डिफाइन क्या किया जाता है फोटॉन को? फोटॉन को कहा जाता है भैया ये क्या है, ये है पैकेट ऑफ एनर्जी। जैसे एक गुब्बारा ले लीजिए, गुब्बारा में पानी भर लीजिए, तो गुब्बारे, गुब्बारे के अंदर जो पानी भरा हुआ है वो गुब्बारा फोटॉन है, उसके अंदर जो पानी भरा हुआ है वो एनर्जी है, और उसको उठा के दीवार पे फेंक के मार दीजिए, फोटॉन यहां से लेकर दीवार तक जाएगा, बीच में कहीं कोई पानी नहीं बिखरेगा, लेकिन जब वो दीवार से टकराएगा तो गुब्बारा फट जाएगा, तो पानी फैल जाएगा। ऐसे ही फोटॉन की एनर्जी फैल जाती है। जब सन से इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन चल के आता है तो बीच में रोशनी करते हुए नहीं आता है, समझ रहे हो, स्पेस में पूरा अंधेरा है। जब वो पार्टिकल्स, जब वो लाइट पार्टिकल हमारे एटमॉस्फेयर में घुसता है ना, जब वो लाइट पार्टिकल हमारे एटमॉस्फेयर में घुसता है बेटा जी, तो वो क्या करता है, जब वो लाइट पार्टिकल हमारे एटमॉस्फेयर में घुसता है तो हमारे एटमॉस्फेयर के छोटे-छोटे जो पार्टिकल्स हैं उनसे कोलाइड करता है। कोलाइड करने के बाद जैसे गुब्बारे में भरा पानी फट जाता है वैसे फोटॉन फट जाता है और वो अपनी एनर्जी बिखेर देता है, और वही एनर्जी हमको रोशनी के फॉर्म में दिखाई देती है, ठीक है भाई। चलो बहुत बढ़िया। तो फोटॉन क्या है sir? It is a packet of energy, जिसका रेस्ट मास क्या होता है? रेस्ट मास क्या होता है सर? जिसका रेस्ट मास जो है वो शून्य होता है, हम कुछ खास जानते नहीं है। अच्छा, दौड़ते हुए फोटॉन के मास के बारे में हम कुछ जानते नहीं है, तो हमने कैसे ये प्रिडिक्ट किया होगा कि अगर फोटॉन दौड़ रहा है तो उसका अपना मास होगा, ठीक है। तो इसके, इसको इस पर्टिकुलर स्टेटमेंट के बोलने के पीछे एक बड़ा, बहुत बड़ा कारण है। वो क्या है कि ब्लैक होल का नाम सुना होगा आप लोगों ने, पिक्चर देखी होगी कि एक हबल टेलीस्कोप ने ब्लैक होल का एक फोटो खींचा था। उसमें क्या था कि उस ब्लैक होल के किनारे ऐसे लाइट घूम गई थी, ठीक है। अगर लाइट बेंड हो गई थी तो ब्लैक होल क्या है? ब्लैक होल एक ऐसा मैटर है जहां पर बहुत ज्यादा डेंसिटी है मास का। तो अगर मास का डेंसिटी बहुत ज्यादा है और लाइट उसके पास से निकलता है, लाइट उसके पास से निकलता है तो वो क्या करता है भैया, लाइट को ग्रेविटेशनल पुल देता है। और लाइट को अगर ग्रेविटेशनल पुल दे रहा है मतलब दौड़ती हुई लाइट का, दौड़ती हुई लाइट का कुछ ना कुछ अपना मास है। कितना मास है उसके बारे में अभी हम ज्यादा कुछ जानते नहीं है, ठीक है। चलो भाई बहुत बढ़िया।
आ जाओ देखो, रेस्ट मास इसका जीरो हो जाता है सर, और भैया it does not, it does not affected by, it does not affected by, affected by any external, external electric field और मैग्नेटिक फील्ड। किसी भी इलेक्ट्रिक फील्ड या मैग्नेटिक फील्ड से इसको कोई फर्क नहीं पड़ता। ये हमेशा कैसे ट्रेवल करता है, ट्रेवल कैसे करता है, it travels in straight line. ठीक है, जहां तक हमको पढ़ना है हम इसको कैसे ट्रेवल कराएंगे, it travels in straight line. अरे ठीक है, अच्छा स्ट्रेट लाइन में ट्रेवल करता है कितनी रफ्तार से, with the speed of straight line, with the speed of three into ten to the power eight meter per second in vacuum, in vacuum. अरे बहुत बढ़िया, अरे भैया बहुत बढ़िया। अब ध्यान से सुनना, अब ध्यान से सुनना, अब यहां से धीरे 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 हमारी स्टोरी बिल्ड होना शुरू होगी और हमको पढ़ने में और मजा आएगा। वो क्या है कि ये जब आप मोमेंटम की बात कर रहे हो, मोमेंटम ऑफ फोटॉन की बात कर रहे हो, तो सिंपल आप क्या लिख रहे हो कि sir momentum of photon h by lambda है। अच्छा, कितने लोगों को यह बात पता है कि E equals to H C by lambda में C by lambda को मैं फ्रीक्वेंसी लिख सकता हूं, H इंटू F लिख सकता हूं। अरे क्लियर है? कितने लोगों को यह बात क्लियर है कि एनर्जी ऑफ फोटॉन को एच सी बाई लैम्डा को एच एफ लिखा जा सकता है, वेयर एफ क्या है सर, एफ क्या है सर, एफ ना फ्रीक्वेंसी है सर, फ्रीक्वेंसी है। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। और इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट बातें सीखिएगा, और इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट बातें सीखिएगा, एकदम सब कुछ दिमाग के अंदर सेट करके जाएंगे, लेकिन बस एक ही चीज चाहिए, ईमानदार मेहनत, ईमानदार फोकस के साथ बैठ के हमारे साथ सात आठ घंटा स्क्रीन के सामने पेपर पेन लेकर बैठ जाइए, हम आपका पूरा modern physics का बीस नंबर आपके दिमाग में सेट करवा देंगे, ये गारंटी है हमारी। ठीक है, चलिए sir, yes sir, clear sir, चल भाई बहुत बढ़िया। एफ जो है ना वो फ्रीक्वेंसी है। हर स्लाइड के बाद हम एक मिनट आपके लिए रुकेंगे, आपके रिस्पॉन्स का इंतजार करेंगे। जब आप कहेंगे इस बोर्ड पर लिखा हुआ एक एक चीज क्रिस्टल क्लियर हो गया, तभी हम आगे बढ़ेंगे। ठीक है सर, E इक्वल्स टू क्या हो गया सर, एच एफ। अरे बात समझ रहे हैं, ये ई क्या है, ये फोटॉन क्या है, ये फोटॉन अपने साथ दो कैरेक्टरिस्टिक कैरी कर रहा है, एक पार्टिकल का भी और एक वेव का भी। तो यहां ये जो फ्रीक्वेंसी होती है ना, ये जो एफ जिसको आप फ्रीक्वेंसी का नाम दे रहे हो ना बच्चा, ये फ्रीक्वेंसी किसकी है, ये फ्रीक्वेंसी किसकी है, फ्रीक्वेंसी सोर्स की है, सोर्स की है, जहां से लाइट निकल रही है, जहां से फोटॉन, जहां से फोटॉन्स निकल रहे हैं, जहां से फोटॉन्स निकल रहे हैं। अरे बात समझ आ रही है क्या? रहे हैं। अच्छा, एक और बहुत इंपॉर्टेंट बात होती है इसमें, कंजर्वेशन ऑफ फोटॉन नाम की कोई चीज होती नहीं। क्या भैया? Conservation of photon, conservation of photon कुछ नहीं होता है। कई लोग फोटॉन को, जैसे मैंने कहा डेफिनेशन में एनर्जी, पैकेट ऑफ एनर्जी, तो कई लोग इसको समझते हैं इट इज कंजर्व, एनर्जी है तो एनर्जी इज ऑलवेज कंजर्व। नहीं भैया, कंजर्वेशन ऑफ फोटॉन कुछ नहीं होता, कुछ नहीं होता है, ठीक है। और मुद्दे वाली बात, कुछ छोटी-छोटी बातें, इंपॉर्टेंट बातें और सीखेंगे कि अगर मान लीजिए हम कहें कि ये हमारा मीडियम एयर है और ये हमारा मीडियम, ये हमारा मीडियम कोई मीडियम है, मान लो पानी है, तो जब यहां से फोटॉन पार्टिकल्स इससे एक मीडियम से दूसरे मीडियम में जाएंगे तो फोटॉन की एक कैरेक्टरिस्टिक है जो फ्रीक्वेंसी है, जो किस बात पे डिपेंड कर रही है, जो इस सोर्स पे डिपेंड कर रही है जिससे ये फोटॉन्स निकल रहे हैं, ठीक है। तो आप एक बात जान लीजिए कि जब एक मीडियम से दूसरे मीडियम में जाएगा तो फ्रीक्वेंसी तो इसकी प्रॉपर्टी है ना, एक मीडियम से दूसरे मीडियम में अगर फोटॉन जाएगा तो फ्रीक्वेंसी पर कोई फर्क नहीं पड़ेगा। अरे बात समझ आ रही है, फ्रीक्वेंसी में कोई चेंज नहीं होता है, फ्रीक्वेंसी में बच्चा कोई चेंज नहीं होता है। अगर हमारी बात समझ आ रही है तो कमेंट बॉक्स में बताइएगा, ठीक है। हाँ बच्चा चल भाई चलो, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया, ठीक है। आशुतोष मेहता कह रहे हैं सर एक शायरी सुना दो। लो शायरी सुनो। है कौन विघ्न ऐसा जग में टिक सके वीर नर के मग में, मानव जब जोर लगाता है पत्थर पानी बन जाता है, ठीक है। ऐसे पत्थर को पानी बनाइए, पिघलाइए और अपने जीवन में आगे बढ़िए, ठीक है। और क्या प्यार मोहब्बत वाली शायरी थोड़ी आती है हमको, न किए हैं न सुना पाते हैं, बचपन से पढ़ा रहे हैं, ठीक है। 18 साल की उम्र से पढ़ाना शुरू किए हैं, तब से पढ़ा ही रहे हैं, तो पढ़ाते हैं, थोड़ा बहुत हिंदी कविता वविता पढ़ लिए हैं, वही सब सुनाते रहते हैं आप लोगों को खुश करने के लिए, ठीक है, मोटिवेट करने के लिए। चलो भैया, हाँ, एच प्लैंक कांस्टेंट है मित्र, अभी आ रहे हैं आशीष कुमार वहां पर। फ्रीक्वेंसी पर कोई फर्क नहीं पड़ता, फ्रीक्वेंसी में कोई चेंज नहीं होता है जब एक मीडियम से दूसरे मीडियम में जाते हैं। यहां पर रफ्तार मान लीजिए एयर में है तो एयर में रफ्तार सी होती है, वेवलेंथ लैम्डा इन एयर होता है। जब ये दूसरे मीडियम में जाता है तो रफ्तार बदल जाती है, तो वेवलेंथ भी बदल जाती है। रफ्तार बदल जाती है तो वेवलेंथ भी बदल जाती है। अच्छा sir, sir energy equals to क्या है सर, एच एफ, और ये क्या है सर, सी बाई लैम्डा। तो सोचिए जब एक मीडियम से दूसरे मीडियम में गए तो रफ्तार घट गया, रफ्तार घट गया तो भैया वेवलेंथ भी घट गया। जिस रेशियो में रफ्तार घटता है उसी रेशियो में वेवलेंथ भी घट जाता है, और ये हमारे पास स्टोरी हो जाती है, ठीक।
अब समस्या आती है कि अगर हम एक फोटॉन की एनर्जी कैलकुलेट करना चाहें, energy of a single photon, देखिए तो हमारे पास एनर्जी का फॉर्मूला क्या है sir, H F by lambda, H F, H C by lambda या एच एफ, ठीक है, इसको हम लिख लेते हैं H C by lambda. Generally हमको लाइट का जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन आ रहा होगा, जो फोटॉन आ रहा होगा, उसके वेवलेंथ का ज्ञान होगा। अगर फ्रीक्वेंसी का भी ज्ञान है तब भी हम एनर्जी निकाल सकते हैं, वेवलेंथ का ज्ञान है तब भी हम एनर्जी निकाल सकते हैं, ठीक है। लेकिन हम वेवलेंथ से ज्यादा एसोसिएटेड रहते हैं, तो हम जब ये एनर्जी मेजर किए ना, तो ये एनर्जी जूल में मेजर किए, जूल में मेजर किए तो एच क्या था भैया, एच हमारा प्लैंक्स कांस्टेंट था। एच क्या था भैया, प्लैंक्स कांस्टेंट था। अभी देखिएगा, अभी देखिएगा जब इस प्लैंक कांस्टेंट की वैल्यू आप निकालेंगे तो ये क्या होता है, 6.6 point six into ten to the power minus thirty four joule second होता है। और सी क्या है sir, C speed of light है, सी कितना है sir, three into ten to the power eight metre per second. और ये जो वेवलेंथ होता है ये किसमें होता है सर, ये जो वेवलेंथ होता है ये जनरली या तो एंगस्ट्रॉन में होता है या तो नैनोमीटर में होता है। तो देखिए आठ इसका, सी का आठ और वेवलेंथ का ten to the power minus ten ऊपर गया प्लस टेन, आठ और दस अट्ठारह और यहां पे कितना है चौंतीस, भैया सोलह, माइनस सोलह बच के आ रहा है, तो ten to the power minus sixteen बहुत छोटा सा नंबर हो जाता है। तो हम कहें हम एनर्जी को, फोटॉन की एनर्जी को जूल में नहीं मेजर करेंगे, किसमें मेजर करेंगे, इलेक्ट्रॉन वोल्ट में मेजर करेंगे भैया। फोटॉन की एनर्जी को हम किसमें मेजर करेंगे, energy of photon is measured as electron volt. एक इलेक्ट्रॉन वोल्ट कितने जूल के बराबर होता है, एक इलेक्ट्रॉन वोल्ट में कितना जूल होता है, ठीक है। अब हमको जब तक जूल और इलेक्ट्रॉन वोल्ट का कन्वर्जन नहीं पता होगा तब तक हम कहानी को आगे नहीं लेके जा पाएंगे। अब कितने लोग के दिमाग में सवाल पैदा हो रहा होगा, सर ये एक इलेक्ट्रॉन वोल्ट क्या होता है, तो हम आपको बता दें, हम आपको बता दें कि एक इलेक्ट्रॉन वोल्ट क्या है। एक इलेक्ट्रॉन वोल्ट को, एक इलेक्ट्रॉन वोल्ट क्या है, एक इलेक्ट्रॉन को एक वोल्ट के साथ, एक इलेक्ट्रॉन को जब एक वोल्ट के पोटेंशियल डिफरेंस पर एक्सेलरेट किया जाता है तो वो जो एनर्जी कैरी करता है वो कहलाता है वन इलेक्ट्रॉन वोल्ट। अच्छा, कितने लोग फॉर्मूला पढ़े हैं, W equals to Q into V, work done equals to charge into potential difference. कितने लोग ये फॉर्मूला पढ़े? ये यूनिट क्या होता है सर, वर्क का यूनिट सर जूल होता है। इसी को हमको इलेक्ट्रॉन वोल्ट में प्रेजेंट करना है, इसी यूनिट को हमको इलेक्ट्रॉन वोल्ट में प्रेजेंट करना है। तो इलेक्ट्रॉन वोल्ट में कैसे प्रेजेंट करेंगे, तो देखिएगा कि आपका जो एक जूल होता है ना वो कितने इलेक्ट्रॉन वोल्ट के बराबर, यहां पर ई हो गया, चार्ज ऑफ ई कितना होता है सर, 1.6 point six into ten to the power minus nineteen electron volt. याद रखिएगा एक जूल किसके बराबर होता है सर, एक जूल बराबर होता है, एक जूल बराबर होता है 1.6 point six into ten to the power minus nineteen electron volt. किसके बराबर, 1.6 point six into ten to the power minus nineteen electron volt. हाँ भैया बहुत बढ़िया मास्टर साहब, मतलब जब आप फोटॉन की एनर्जी लिख रहे हैं तो क्या लिख रहे हैं सर? फोटॉन की एनर्जी लिख रहे हैं एच सी बाई लैम्डा, और हम इसको किसमें लिख रहे हैं सर? जूल में। हमको इसमें, इसको किसमें कन्वर्ट करना है? इलेक्ट्रॉन वोल्ट में। तो एच की वैल्यू 6.6 into ten to the power minus thirty four, C कितना sir? 3 into ten to the power eight, और लैम्डा कितना सर? लैम्डा अगर एंगस्ट्रॉन में रखना है तो यहां ten to the power minus ten से मल्टीप्लाई कर दीजिए, ten to the power minus ten से मल्टीप्लाई कर दीजिए। लेकिन ये जो यूनिट मिला है ये क्या है? जूल है। तो एक जूल में इतने इलेक्ट्रॉन वोल्ट होते हैं, तो एक इलेक्ट्रॉन वोल्ट में कितना जूल होगा? एक इलेक्ट्रॉन, अरे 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 भैया, अरे भैया, अरे भैया, अरे भैया, अरे भैया, उल्टा लिख दिए, उल्टा लिख दिए। वन इलेक्ट्रॉन वोल्ट जो होता है वो 1.6 into ten to the power minus nineteen joule के बराबर होता है। सॉरी सॉरी सॉरी, हमारी मिस्टेक। हाँ हाँ हाँ, क्या बात है यार, क्या बात है, जल्दी जल्दी में हड़बड़ी में गलती हो गया। तो यहां से देखिएगा एक जूल किसके बराबर हो जाएगा सर? ये 1.6 into ten to the power minus nineteen electron volt के बराबर हो जाएगा। और जब आप इस एनर्जी ऑफ फोटॉन को निकालते हैं, इस एनर्जी ऑफ फोटॉन को निकालते हैं तो ये मिलता है 12400 upon lambda in angstrom electron volt. अरे क्लियर है क्या? ये वो यूनिट होती है जिसमें फोटॉन की एनर्जी को मेजर किया जाता है। बोलो हमारी कहानी क्रिस्टल क्लियर हो रही है? अगर हो रही है तो बोलेंगे भैया, अरे हो रही है तो बोलेंगे भैया भारत माता की जय। हाँ हाँ हाँ, अरे ठीक है, हाँ भैया ठीक है। एक electron volt 1.6 into ten to the power minus nineteen joule के बराबर होता है। हाँ भाई चलो आ जाओ, देखो यहां तक कहानी, यहां तक कहानी क्रिस्टल क्लियर है। Yes sir, yes sir, yes sir, yes sir. Sir मैं आपको माफ नहीं करूंगा इस गलती के लिए। अच्छा सॉरी भाई, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, हम इस, इस, इस जुल्म के साथ जी लेंगे कि आपने हमको माफ नहीं किया। ठीक, चल कोई बात नहीं भाई। चलो भैया अब उसके बाद बात करते हैं, अब उसके बाद बात करते हैं कि भैया ये जो फोटॉन चलते हैं, ये जो फोटॉन चलते हैं, जैसे मान लीजिए हम कहें, मेरी बात ध्यान से सुनिएगा, हमको क्लियर हो गया है कि एनर्जी ऑफ फोटॉन कितना है sir, 12400 upon lambda in angstrom electron volt. ठीक है। अच्छा सर इसका एक और फॉर्मूला आपको देखने को मिलेगा बच्चा, वो क्या मिलेगा, 1240 upon lambda in nanometre electron volt. अरे समझ रहे हैं क्या, एक जीरो हटा के इसको क्या लिख दिए हैं, एक जीरो हटा के इसको नैनोमीटर लिख दिए हैं। अरे बोलो कहानी क्रिस्टल क्लियर है क्या? हाँ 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 भैया, हाँ भैया, चलो आ जाओ आ जाओ, यहां तक कहानी क्रिस्टल क्लियर हो गई सर। ये अपने पास एनर्जी ऑफ फोटॉन हो गया 1240 upon lambda nanometre electron volt.
ठीक है, चलो भैया, कोई दिक्कत, कोई समस्या, कोई कष्ट नहीं है। खाली यहां पर हम बेसिक बेसिक गणित लगाए हैं, एनर्जी ऑफ फोटॉन निकाले हैं बारह से बारह हजार चार सौ upon lambda in angstrom electron volt. ठीक है, अब सुनिएगा, अब मेरी बात बहुत ध्यान से सुनिएगा। अब इसके बाद बात आती है ना कि जब ये फोटॉन किसी मेटल सरफेस के ऊपर गिरते हैं, जब ये फोटॉन किसी मेटल सरफेस के ऊपर गिरते हैं तो कई बार क्या करते हैं, उस मेटल सरफेस से इलेक्ट्रॉन को एमिट करा देते हैं, उस मेटल सरफेस से इलेक्ट्रॉन को एमिट करा देते हैं। तो हमारे दिमाग में एक चैलेंज आया, एक चैलेंज क्या आया, मान लीजिए हम कहें कि ये एक मेटल सरफेस है, क्या है भैया, ये एक मेटल सरफेस है, ये कोई मेटल सरफेस है, इसके ऊपर फोटॉन गिर रहे हैं ऐसे, ठीक है सर, ये फोटॉन ऐसे गिर रहे हैं, ये जो फोटॉन्स आ रहे हैं इनका वेवलेंथ दे रखा है लैम्डा। अरे बात समझ आ रही है, वेवलेंथ दे रखा है लैम्डा। हम कह रहे हैं, हम कह रहे हैं कि इनकी इंटेंसिटी है आई। इंटेंसिटी क्या है, आई। इंटेंसिटी समझते हैं? हाँ सर, इंटेंसिटी क्या होता है, इंटेंसिटी ऑफ फोटॉन क्या होता है sir, intensity of, intensity of light की जब हम बात करते हैं तो इंटेंसिटी ऑफ, इंटेंसिटी का फॉर्मूला ही होता है energy falling per unit area per unit time. याद रखिएगा, energy falling per unit area per unit time. तो सवाल ये पैदा होता है, सवाल ये पैदा होता है कि जब हमारे पास एक तो मेटल सरफेस है, इसके ऊपर खूब सारा एनर्जी गिर रहा है, किसके फॉर्म में, फोटॉन के फॉर्म में, जिसका इंटेंसिटी कितना है, जिसका इंटेंसिटी आई है, हम कह रहे हैं इसके ऊपर 100 इलेक्ट्रॉन वोल्ट, इसका एरिया हम कह रहे हैं 1 मीटर स्क्वायर। ध्यान से सुनिएगा, एरिया हम कह दिए 1 मीटर स्क्वायर, और यहां पर जो इसकी इंटेंसिटी दे रखी है, यह इंटेंसिटी दे रखी है, मान लीजिए हम इंटेंसिटी को कह दें कि यह कुछ 100 वाट पर मीटर स्क्वायर से इस बीम की इंटेंसिटी इसके ऊपर गिर रही है, तो बताइए कितने फोटॉन्स गिर रहे हैं। अरे बात समझ आ रही है, number of photons falling per second, एक सेकंड के अंदर इस मेटल सरफेस को कितने फोटॉन्स हिट किए। अगर फोटॉन एक पार्टिकल है तो उस पार्टिकल का नंबर तो होना चाहिए, उसकी काउंटिंग तो होनी चाहिए। तो उसकी काउंटिंग किसके मदद से होती है, उसकी काउंटिंग इंटेंसिटी के मदद से होती है। तो देखिए वही हमारा अगला टॉपिक है इंटेंसिटी ऑफ फोटॉन्स, कि जो लाइट गिर रही है, जो बीम गिर रही है, उसकी इंटेंसिटी क्या है। तो इंटेंसिटी क्या होता है सर, जैसे हमारा ये मेटल सरफेस है, ध्यान से देखिएगा, इस मेटल सरफेस पर अगर हम कह रहे हैं कि हमारी, हमारे मेटल सरफेस के ऊपर फोटॉन गिर रहा है, देखिए एक फोटॉन, ऐसे फोटॉन्स की खूब सारी बीम इसके ऊपर पड़ रही है, ठीक है। हम कह रहे हैं कि इस मेटल सरफेस का एरिया जिसके ऊपर ये बीम गिर रहा है, एरिया कितना है, ए है। जो ये फोटॉन्स गिर रहे हैं, जो एनर्जी गिर रही है, इसकी इंटेंसिटी कितनी है, आई है। और गिरने वाली, गिरने वाली लाइट का वेवलेंथ हमको कितना दे रखा है सर, लैम्डा दे रखा है। तो इसकी इंटेंसिटी को हम कैसे डिफाइन करेंगे, इंटेंसिटी को डिफाइन किया जाएगा एनर्जी फॉलिंग बता रहा हूं, दोबारा बता रहा हूं, per unit area per unit time. Intensity को कैसे डिफाइन करते हैं सर? डिफाइन करते हैं energy falling per unit area per unit time. इसका एसआई यूनिट क्या होता है सुनिएगा जरा, तो इसका एसआई यूनिट क्या होता है? एनर्जी का जूल, एरिया का क्या सर मीटर स्क्वायर, टाइम का क्या सर सेकंड। तो जूल पर सेकंड को हम क्या लिख लेते हैं सर? What. Joule पर सेकंड को क्या लिख लेते हैं सर? जूल पर सेकंड को लिख लेते हैं वॉट. तो ये क्या हो जाता है? इंटेंसिटी का एसआई यूनिट हो जाता है वॉट पर मीटर, वॉट पर मीटर स्क्वायर। ओ भाई साहब, एसआई यूनिट क्या हो जाता है सर? एसआई यूनिट हमारे पास हो जाता है वॉट पर मीटर स्क्वायर। हाँ भैया, यहां तक कहानी क्रिस्टल क्लियर, यहां तक कहानी क्रिस्टल क्लियर है। बोलेंगे भैया अगर है तो हम अगली स्लाइड पर चलें, इसके बाद कहानी आपको सिखाएंगे। अब मान लीजिए हम आपसे कह रहे हैं कि यहां पर ये बीम गिर रही है, इस ये जो टोटल बीम गिर रही है, इस बीम की, इस बीम की यहां पर, इस बीम की यहां पर जो एनर्जी है ये आपको दे रखी है 100 जूल पर सेकंड, और जिस एरिया पे गिर रहा है ये एरिया है 1 मीटर स्क्वायर। अब हम आपसे पूछ लिए, सुनिएगा मेरी बात ध्यान से, अब हम कह रहे हैं कि बताइए इस लाइट का इंटेंसिटी कितना है। तो जब इंटेंसिटी निकालने जाइएगा तो क्या लिखिएगा? एनर्जी कितना गिरा 100 जूल, एरिया कितना है सर 1 मीटर स्क्वायर, एरिया है 1 मीटर स्क्वायर, कितने सेकंड में गिर रहा है 100 जूल? 1 सेकंड में। तो इंटेंसिटी कितना हो जाएगा सर? इंटेंसिटी हमारे पास 100 वॉट हो जाएगा। अच्छा, अभी कहानी खत्म नहीं हुई है, बहुत ध्यान से सुनिएगा। इसकी बारीक की जो, इसकी जो बारीकी है वो अगले पोर्शन में है, और बारीकी क्या कहती है? बारीकी कहती है कि ये हमारे पास मेटल सरफेस है। सुनेगा बहुत ध्यान से, बहुत ध्यान से सुनिएगा, उड़ता हुआ कॉन्सेप्ट आ रहा है। ये हमारे पास मेटल सरफेस है और जो लाइट गिर रही है वो ऐसे गिर रही है। अरे बात समझ आ रही है? अरे बात समझ आ रही है? ये लाइट ऐसे गिर रही है, जितने एरिया को ये लाइट हिट कर रही है, ये एरिया जो है ये आपको दे रखा है मान लीजिए ए, और ये लाइट बीम जो है, ये बीम आ रही है, ये इस एरिया से थीटा एंगल बना रही है। तो इंटेंसिटी अगर आपको लिखना होगा तो क्या लिखिएगा? एनर्जी टोटल हम कह रहे हैं गिर रही है ई, कितनी एनर्जी गिर रही है सर? ई एनर्जी गिर रही है, बहुत बढ़िया। तो इंटेंसिटी लिखना होगा तो क्या लिखेंगे सर? एनर्जी गिरी सर ए, कितने टाइम में सर? टी टाइम में। एरिया क्या होगा? एरिया क्या होगा? क्या ये प्लेट का एरिया लिखा जाएगा? सोचो, सोच के आंसर करो कि एरिया मैं क्या लिखूं, एरिया मैं क्या लिखूं। जो एरिया बता देगा मैं मान लूंगा कि हाँ भाई साहब आप दिमाग खोल के पेपर पेन लेके सब अपने साथ बैठे हुए हैं, ठीक है। सुमित यादव जी कह रहे हैं सेमीकंडक्टर भी होगा इसमें। हाँ बेटा सेमीकंडक्टर भी होगा, अंत तक जाएगा, पूरा सेमीकंडक्टर पढ़ाऊंगा, लॉजिक गेट पढ़ा के खत्म करूंगा, समझ लेना, ठीक है। हाँ भैया, अगर हम इसमें, अगर हम इसमें एरिया की बात करेंगे तो याद रखिएगा एरिया ये वाला सेगमेंट होगा, इस बीम का एरिया होगा। तो एरिया किसका है भैया, एरिया किसका है सर, बीम का है। तो बीम का एरिया कितना होगा, इसका एरिया कितना होगा, ये एरिया आपको दे रखा है कितना, ए, समझिएगा ये एरिया आपको कितना दे रखा है, ए। ये इस बीम का एरिया निकालना है। इस बीम का एरिया कैसे निकालेंगे, इस बीम का एरिया कैसे निकालेंगे सर, इसका एक कंपोनेंट इधर देखिएगा, ये आपके पास एरिया वेक्टर है, समझिएगा ये एंगल थीटा है तो ये एंगल भी क्या हो जाएगा, थीटा। इस एरिया का जो कंपोनेंट इसके अलोंग आएगा वो क्या होगा सर, ए कॉस थीटा। तो I equals to कितना हो जाएगा, E by A cos theta into T. अरे क्लैरिटी है, बोलो भाई बात समझ आ रही है क्या, अरे बात समझ आ रही है क्या? अब मान लो हम तुमसे सवाल कह दें कि तुम्हारे पास, तुम्हारे पास एक एरिया है, वो एरिया कहां है सर, वो एरिया ये रहा, ठीक है। इस एरिया के ऊपर बीम गिर रहा है, इसका एरिया हम तुमको दे दिए पांच मीटर स्क्वायर, ठीक है। हम कह रहे हैं इसके ऊपर लाइट गिर रही है, ये लाइट जो गिर रही है, ये लाइट जो गिर रही है, इसके बारे में हमने कहा कि इस लाइट की इंटेंसिटी आपको दे रखी है पचास वाट। सुनिएगा ध्यान से, इस लाइट का इंटेंसिटी कितना दे दिया है, पचास वाट, और ये यहां से कितना एंगल बना रही है सर, यहां से तिरेपन डिग्री का एंगल बना रही है। हो भाई साहब, तिरेपन डिग्री का एंगल बना रही है। अगर तिरेपन डिग्री का एंगल बना रही है तो बताइए पर सेकंड इसके ऊपर कितना एनर्जी गिर रहा है। आपको निकालना है energy, energy falling on the plate, energy falling on the plate, on the plate per second. Per second कितना एनर्जी गिर रहा है, पर सेकंड कितना एनर्जी गिर रहा है, जल्दी बताएंगे भाई, कौन बता पाएगा, कौन बता पाएगा? हाँ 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 हाँ, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, वेरी गुड। तो भैया इंटेंसिटी कितना दे रखा है सर, पचास। ई बाई टी की वैल्यू हमको निकालनी है जिसको हम पावर कहते हैं, ठीक है, डिवाइडेड बाई एरिया कितना हो जाएगा सर, फाइव कॉस 53, कॉस 53 का वैल्यू कितना होता है, फाइव कॉस 53, कॉस 53 का वैल्यू कितना होता है, सोच के बताइएगा। कॉस 53 का वैल्यू कितना होता है सर, थ्री बाई फाइव होता है। तो ये अपने पास कितना हो जाएगा, पचास into P into cos fifty three, three by five, पांच से पांच कट जाएगा तो पी की वैल्यू कितनी हो जाएगी, एक सौ पचास वाट या एक सौ पचास जूल पर सेकंड। हाँ हाँ क्या बात है, एक सौ पचास जूल पर सेकंड। पर सेकंड कितना एनर्जी गिर रहा है सर, एक सौ पचास जूल एनर्जी इस पर्टिकुलर प्लेट के ऊपर एक सेकंड के अंदर गिर रही है। अब यहीं से देखना, यहीं से देखना एक कहानी शुरू हो जाएगी तुम्हारे पास, that is number of photons falling per second. अब देखना बहुत अच्छी सी कहानी बुने थे एक बढ़िया सा टॉपिक सिखाने के लिए, वो क्या है भैया, number of, number of photons, falling per second, number of photons falling per second, हर सेकंड कितने नंबर ऑफ फोटॉन्स गिर रहे हैं। तो देखो हमको इंटेंसिटी का क्या पता है सर, इंटेंसिटी का हमको पता है sir energy falling per unit area per unit time, energy falling per unit area per unit time. अच्छा यहां डायरेक्टली कह दिया पर सेकंड, पर सेकंड का मतलब समय कितना हो गया, टी इक्वल्स टू एक सेकंड। तो एक सेकंड में कितना एनर्जी गिरा सर, ये आई इंटू ए। कितने लोगों को क्लियर है, एक सेकंड में इतना एनर्जी गिरा। Energy of each photon, energy of each photon, एक फोटॉन की एनर्जी कितनी है? अरे भैया एनर्जी ऑफ ईच फोटॉन, एक फोटॉन की एनर्जी कितनी है सर, एक फोटॉन की एनर्जी है एच सी बाई लैम्डा। तो ऐसे एन फोटॉन्स गिरे होंगे तब ये टोटल एनर्जी आई होगी। सर एनर्जी तो स्केलर क्वांटिटी है, और एनर्जी अगर स्केलर क्वांटिटी है तो देखिए यहां पे हम क्या लिख दें, N into H C by lambda that is equal to I into A. एक सेकंड में जो एनर्जी गिरी वो कितनी गिरी, ई? कितने फोटॉन्स की वजह से, एन फोटॉन्स की वजह से। एक फोटॉन की एनर्जी कितनी है, एच सी बाई लैम्डा। तो टोटल एनर्जी कितनी होगी sir, N H C by lambda. This is the amount of energy falling per second. तो यहां से अगर आपको नंबर ऑफ फोटॉन्स निकालना होगा तो आप क्या लिखिएगा सर, लिखेंगे I A lambda by H C. अरे बोलो क्लियर है क्या? अरे बोलो क्लियर है क्या? I A lambda by H C. Yes या नो में जवाब देंगे, यस या नो में जवाब देंगे। क्या मास्टर की बात समझ आ रही है? क्या इस बोर्ड पे हम जितना लिखे हैं ये सब क्रिस्टल क्लियर हो रहा है? अरे यस या नो में जवाब दे दो भैया, यस या नो में जवाब दे दो। यस सर, यस सर, बहुत बढ़िया सर, क्या बात है। हाँ बहुत बढ़िया कुणाल यार, ग्रेट भाई, चल आजा, बहुत सही, बहुत बढ़िया, तेरा पूरा रिवीजन हो जाएगा, पूरा modern physics और कम समय में और कम एक्यूरेसी, मतलब और ज्यादा एक्यूरेसी के साथ और कम समय में और कम एफर्ट्स के साथ पूरा रिवाइज हो जाएगा। ठीक है भाई, चलो बहुत बढ़िया, सबको क्रिस्टल क्लियर। अगर जो हम बढ़ा रहे हैं, बता रहे हैं, वो सब दिमाग के अंदर जा रहा है तो प्लीज आग बना दीजिएगा, थोड़ा दिल बना दीजिएगा, थोड़ा प्यार कर दीजिएगा। ये बताइए एक सौ अट्ठावन लाइक पे अटका हुआ, इसको दो सौ पहुंचाइए खटाक से। थोड़ा सब्सक्राइबर सब्सक्राइबर भी बढ़ाइए, हमारा भी तो मोटिवेशन बढ़ना चाहिए कि हम आपके लिए फ्री में इतना मेहनत कर रहे हैं, समझ रहे हैं कि नहीं? हाँ, आपने आज हमारी कमाई करवाई, आज छह सौ रुपया मिला है भैया हमको। आज तो, आज तो हम भैया यहाँ निकलने के बाद दो बजे रात में हमारे नीचे एक तो पिज्जा वाला है, खुला रहता है, पिज्जा जाके खाएंगे। ठीक है। हाँ सर, इससे नीट के क्वेश्चन हो जाएंगे क्या? अबे nexus, nexus is life bro, NEET NEET wheat छोटी चीज है भाई, कुछ नहीं। यहाँ जेई की बात कर रहे, तू नीट के चक्कर में पड़ा हुआ है, जेई के क्वेश्चन निकल जाएंगे तो नीट तो निकल ही जाएगा यार, उसमें क्या है। ठीक है, हाँ भाई चलो बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, वेरी गुड वेरी गुड।
सर पी क्या है, पी क्या है, कहां पी लिखे हैं भैया, पी तो हम लिखे ही नहीं है कहीं। यहां पी, अरे इस पी को हम पावर कहते हैं, एनर्जी पर यूनिट टाइम को पावर कहा जाता है, एनर्जी पर यूनिट टाइम को पावर कहा जाता है, जूल पर सेकेंड, इसी को तो वॉट लिखते हैं। एनर्जी फॉलिंग पर सेकेंड ही तो पावर है, किसका पावर, इस बीम का। अच्छा, अगर आपको ये बात समझ आई है, अगर हमारी बात आपको समझ आई है, तो हमको हमारी संतुष्टि के लिए एक बात बता दीजिएगा। हम कह रहे हैं ये प्लेट है, इस प्लेट का एरिया 10 मीटर स्क्वायर है, ठीक है। यहां पर एक बल्ब लगा हुआ है, ठीक है। ये बल्ब से बीम ऐसे लाइट निकल रही है और ऐसे पड़ रही है इसके ऊपर, ऐसे बीम से लाइट निकल रही है और पड़ रही है, और भैया ये इस नॉर्मल से 37 डिग्री का एंगल बना रही है। अच्छा, अगर हम आपको कंफ्यूज करना चाहेंगे तो पता है क्या कर देंगे, कंफ्यूज करना चाहेंगे तो कह देंगे ये है, ये लाइट इस एरिया वेक्टर से 53 डिग्री का एंगल बना रही है, यहां से बता, इस एरिया, इस प्लेट से 53 डिग्री का एंगल बना रही है। ये जो लाइट निकल रही है इसकी इंटेंसिटी दे रखी है आपको 60 वॉट। अरे क्लियर है, हम कह रहे हैं बताइए number of photons falling per second, अगर इस, अच्छा इंटेंसिटी दे दिए, हाँ भैया, अगर हम कह दे रहे हैं इसका वेवलेंथ आपको दे रखा है, वेवलेंथ आपको इसका दे रखा है छह हजार, छह हजार एंगस्ट्रॉन। लीजिए भैया, हम कह रहे हैं बताइए कितने फोटॉन्स गिरे। हम आपसे सवाल पूछ लिए कि बताइए कितने फोटॉन्स गिरे। चलिए भैया देखे, भैया देखे कौन कौन इसका आंसर कर सकता है। हम कह रहे हैं बताइए इस पर कितने फोटॉन गिरे, number of photons falling per second निकालना है, एन निकालना है, तो आप क्या लिखेंगे sir, I A lambda by H C. A कौन सा एरिया है सर, ए ये एरिया जो है ना, ये एरिया ऑफ बीम है। अरे क्लियर है, इतने पर गिर रहा है तो ध्यान से देखिएगा, ये प्लेट से दे देगा एंगल, तो आपको इसके नॉर्मल वेक्टर से एंगल लिखना पड़ेगा, ये 37 डिग्री होगा, ये 37 डिग्री होगा तो ये वाला एरिया होगा, समझ रहे हैं कि नहीं समझ रहे हैं, ये वाला एरिया होगा, ये वाला एरिया कौन सा कंपोनेंट आएगा सर, कॉस 37, कौन सा आएगा सर, कॉस 37। बहुत बढ़िया, तो ये हमारे पास क्या हो जाएगा, इंटेंसिटी कितना है सर 60, एरिया कितना हो जाएगा सर, एरिया हो जाएगा 10 कॉस 37, वेवलेंथ कितना दे रखा है सर 6000 एंगस्ट्रॉन, मतलब 10 to the power minus ten, divided by Planck constant कितना है सर 6.6 into ten to the power minus thirty four, और भैया स्पीड ऑफ लाइट कितना है 3 into ten to the power eight metre per second. इतने number of photons per second इस प्लेट के ऊपर गिर रहे होंगे। अगर बात समझ आ रही है, अगर बात समझ आ रही है तो भैया ऐसे जैसे यह स्माइली खुश हो रहा है, ऐसे आप भी खुश हो जाइए कि आप ठीक ठाक चीजें सीख रहे हैं। बोलिए बात समझ आ रही है भैया? प्रशांत शर्मा कह रहे हैं राधे राधे सर, लेट हो गया। कोई बात नहीं बेटा, आशीर्वाद, राधे राधे, खुश रहो, पढ़े रहो, बस अभी तो कुछ हुआ ही नहीं है, अभी तो कुछ हुआ ही नहीं है। याद रखिएगा नॉर्मल से एंगल है 37 डिग्री। जब इस एरिया का एक कंपोनेंट इधर करेंगे ना तो ये वाला जो कंपोनेंट होगा वो कॉस कंपोनेंट होगा, समझ रहे हैं कि नहीं? ए कॉस 37, बुझ रहे हैं कि नहीं बुझ रहे हैं? ठीक है, हाँ सर, हाँ सर, बहुत बढ़िया।
हाँ चलो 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 चलो, बहुत अच्छा कर सकते हैं वो सब, मैं तो अभी बेसिक से चल रहा हूं, ठीक है। आगे तो तुम 12400 वाले फॉर्मूले को बहुत फ्रीक्वेंटली और बहुत ज्यादा यूज करोगे, ठीक है। चलो आ जाओ, चलो भाई आ जाओ, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया, very good very good very good sir, very good sir. चलिए भैया, intensity watt per metre square, watt per metre square. चलो भैया आ जाओ, देखो कहानी को और आगे बढ़ाते हैं, कहानी को और आगे बढ़ाते हैं। अब देखिए ये आपके पास, ये आपके पास सवाल है, क्या सवाल कह रहा है? मेंस 26 जुलाई फर्स्ट शिफ्ट 2022 का सवाल है, कह रहा parallel beam of light of wavelength 900 nanometre and intensity 100 watt per metre square is incident on the surface perpendicular to the beam. The number of photons crossing 1 centimeter square area perpendicular to the beam in 1 second is, एक सेकंड में, एक सेकंड में कितने नंबर ऑफ फोटॉन्स गिर जाएंगे, कितने नंबर ऑफ फोटॉन्स गिर जाएंगे बताओ, कितने नंबर ऑफ फोटॉन्स गिर जाएंगे, कितने नंबर ऑफ फोटॉन्स गिर जाएंगे? हाँ भाई बताओ बताओ कितने नंबर ऑफ फोटॉन्स गिर जाएंगे। समझो क्या सवाल कह रहा है कि ये आपके पास एक मेटल प्लेट है जिसका एरिया आपको कितना दे रखा है, जिसका एरिया आपको दे रखा है भैया 1 सेंटीमीटर स्क्वायर। अब देखो जितना पढ़ाते चले जाएंगे पीवाईक्यू तुम खुद से लगाते चले जाओगे, हमको कुछ करने का जरूरत ही नहीं पड़ेगा। देख रहे हो इसके ऊपर बीम ऐसे गिर रही है, जेई मेंस यार, सस्ता एग्जाम, सस्ते सवाल, एक आध सवाल कभी कभार ठीक ठाक आ जाता है तो आ जाता है, नहीं तो हरदम सस्ता ही क्वेश्चन आता है, ठीक है। अच्छा इसका इंटेंसिटी कितना दे रखा है सर? इंटेंसिटी दे रखा है 100 वाट पर मीटर स्क्वायर। अच्छा sir, is incident on the surface perpendicular to the beam. The number of photons crossing 1 centimeter square area perpendicular to the beam in 1 second. भैया वेवलेंथ हमको कितना गिवन है? वेवलेंथ हमको गिवन है 900 नैनोमीटर। तो हम क्या लिखेंगे sir? Number of photons falling per second, I A lambda by H C. ले भाई आई भी तुझे पता है, एरिया भी तुझे पता है, टेन टू द पावर, अरे एक सेंटीमीटर स्क्वायर है, ध्यान रखना मीटर स्क्वायर में कन्वर्ट करोगे तो ten to the power minus four हो जाएगा। अरे बोलो बात समझ आ रही है क्या? ये एरिया एक सेंटीमीटर में कितना मीटर होता है sir? Ten to the power minus two, उसका स्क्वायर करेंगे ten to the power minus four, नौ सौ नैनोमीटर। तो नौ सौ into ten to the power minus nine divided by Planck constant 6.6 into ten to the power minus thirty four, और सी की वैल्यू कितनी है? 3 into ten to the power eight metre per second. Solve करिए, जो आ जाए वो आंसर लगाइए, टिक मार्क करिए, खुशी खुशी घर जाइए। बताइए जरा तो क्या आंसर आ रहा है? आईआईटी दिल्ली, आईआईटी दिल्ली आ रहा है 4.5 into ten to the power twenty आ रहा है। देखें जरा तो 9 4 13 और 13 8 कितना हो गया? ये अपने पास दो यहां से हटा दो, दो यहां से हटा दो, चार यहां से हटा दो, मतलब ये तो चार घट गया। नौ आठ सत्रह, सत्रह दूना चौंतीस, सत्रह सत्रह, ten to the power seventeen के रेंज में आएगा। हमको लग रहा है, हमको लग रहा है सी या डी, सी या बी में कोई होना चाहिए, सी या बी में कोई होना चाहिए भैया। नौ इक्का में नौ, छह त्रिक अट्ठारह, बी होगा, बी होगा, बी होगा, बी होगा। अरे भाई डी नहीं होगा। गणित ऐसे खराब करिएगा तो कैसे बात बनेगा। देख रहे हैं हम हवा में कैलकुलेट करके बता दे रहे हैं, आप लोग ऐसे पढ़ेंगे हैं? बोल बेटा, अरे समझ आ रहा है? हाँ सर, अभी तक जितना पढ़ाया है, whatever I told you till now, जितना अभी तक हम बताए हैं, ये सब क्या आपके दिमाग में पल्ले पड़ा? और अगर पल्ले पड़ा तो कमेंट बॉक्स भर जाना चाहिए किससे? बोलो भैया भारत माता की जय, बीएम केजे। क्या भाई, क्या भाई सर, क्या भाई सर, बीएम केजे, भारत माता की जय। चलो भाई बहुत बढ़िया, बीस नंबर सॉलिड करने की युद्ध शुरू हो चुकी है, बीस नंबर सॉलिड करने की युद्ध हो चुकी है। अगर दो हज़ार बाईस में होते तो आपका चार नंबर यहां से सॉलिड हो गया होता। समझ रहे हैं कि नहीं, समझ रहे हैं कि नहीं? यस सर, यस सर। चलो भाई चलो, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। आ जाओ, आ जाओ मित्र, आ जाओ। अब इसके बाद हमारा जो अगला हिस्सा है, that is the most beautiful part of photo electric emission. अगर ये कहानी तुमको समझ आ गई तो भैया तुमको पूरा फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट एकदम तगड़े से फील में आएगा। हाँ चलो आज देखते हैं, इस बार इसकी धज्जियां उड़ा के रख देते हैं मॉडर्न की, ऐसा फोड़ेंगे साला पूरा चार का चार सवाल निकल जाएगा, कुछ फंसेगा नहीं भाई। चलो देखो मित्र, अगर हम तुमसे कहें, सुनना हमारी बात, अगर हम तुमसे कहें कि ये तुम्हारे पास मेटल प्लेट है, तुम इसके ऊपर फोटॉन गिरा रहे हो, number of photons falling per second गिरा रहे हो, तो इस फोटॉन के गिरने के बाद कुछ तो हो रहा होगा। हाँ सर, होता क्या है कि जब इसके ऊपर फोटॉन्स गिरते हैं तो ये जो फोटॉन गिर रहे हैं, सुनिएगा, इन फोटॉन्स की अपनी एनर्जी है, कितनी है सर? ये energy H C by lambda है या बारह हजार चार सौ upon lambda in angstrom electron volt. ये वाली एनर्जी जूल में है और ये वाली एनर्जी इलेक्ट्रॉन वोल्ट में। जब इस एनर्जी के फोटॉन यहां पर गिरते हैं, अरे बात समझ आ रही, तो कई बार ऐसा देखा गया कि यहां से इलेक्ट्रॉन एमिट हो जाता है, यहां से इलेक्ट्रॉन बाहर निकल जाता है, ठीक है। तो ये इलेक्ट्रॉन के बाहर निकलने की कंडीशन की एनालिसिस ही क्या कहलाती है, एमिशन ऑफ इलेक्ट्रॉन। तो सवाल ये हुआ कि भैया अगर मान लो हम यहां पे फोटॉन्स गिरा रहे हैं, हम यहां पे एनर्जी, कुछ एनर्जी गिरा रहे हैं, फोटॉन्स गिरा रहे हैं, यहां से इलेक्ट्रॉन एमिट नहीं हो रहा। चैलेंज निकला। सबसे पहले चैलेंज क्या निकला कि भैया दो लोग थे, दो दोस्त थे, वो गए, कहां गए, एक मार्केट में गए, ठीक है, एक मार्केट में गए, दो बल्ब खरीदे, एक ने खरीदा बल्ब वन और एक ने खरीदा बल्ब टू, दोनों को जलाया, दोनों बराबर पावर के ले आए, ये भी पचास वॉट का ले आया, बहुत अच्छे से सुनिएगा कहानी, ये भी पचास वॉट का बल्ब ले आया, दोनों पचास वॉट के बल्ब ले आए, दोनों ने बल्ब को ग्लो करा दिया। इसका जब फोटोन इसके ऊपर गिरा तो कोई इलेक्ट्रॉन बाहर नहीं निकला, ये बल्ब से निकलने वाले फोटोन जब इसके ऊपर गिरे तो यहां से कोई इलेक्ट्रॉन बाहर नहीं निकला। जब हाई दूसरका वाला जो बल्ब हुआ था ये जब ग्लो किया ना, जब इसके फोटोन गिरे, जब इसके फोटोन गिरे तो यहां से इलेक्ट्रॉन का एमिशन हुआ।
फिर उसने सोचा अच्छा मेरे वाले बल्ब से इलेक्ट्रॉन एमिट हुआ, इसके बल्ब से इलेक्ट्रॉन एमिट नहीं हुआ, ठीक है। तो इसको बुरा लगा, ये कहा अब नहीं मैं जा रहा हूं, यही सेम बल्ब 100 वाट का ले आऊंगा। वो गया 100 वाट का बल्ब ले आया, फिर उससे फोटॉन्स गिराए। जब 100 वाट का बल्ब लाया और फिर फोटॉन्स गिराए तब भी कोई इलेक्ट्रॉन नहीं निकला। तो इसके दिमाग में ख्याल आया कि अबे मेरा 50 वाट वाला भी निकाल दे रहा है, क्या मेरा 10 वाट वाला भी निकाल पाएगा? तो इसने क्या किया, एक बल्ब लिया 10 वाट का और फिर 10 वाट के फोटॉन्स जब इसके ऊपर गिरे तब भी यहां से इलेक्ट्रॉन बाहर निकला। तो कहा, अच्छा 1 वाट कर दिया घटा के तब भी इलेक्ट्रॉन बाहर निकला, और ये बेचारा 1000 वाट कर दिया तब भी इलेक्ट्रॉन बाहर नहीं निकला। तो बल्ब वन से क्या ज्ञान पता चला? एनालिसिस ऑफ बल्ब वन देखो तो, analysis of B one, bulb one की क्या एनालिसिस रही कि भैया बल्ब वन से जो फोटॉन्स निकल रहे थे, बल्ब वन से जो फोटॉन्स निकल रहे थे, इन फोटॉन्स की जो एनर्जी थी वो यहां जो इस मेटल के अंदर इलेक्ट्रॉन्स थे, इन इलेक्ट्रॉन्स की जो रिक्वायर्ड एनर्जी है जिसको थ्रेशोल्ड एनर्जी का नाम दिया जाता है उससे कम था। तो अगर energy of photon, energy of electron जिसको थ्रेशोल्ड एनर्जी का नाम दिया जाता है, बाद में इसको वर्क फंक्शन भी कहा जाएगा, अभी सीखेंगे समझेंगे। गिरने वाले फोटॉन की एनर्जी अगर इस इलेक्ट्रॉन के थ्रेशोल्ड से कम है तो कोई फोटॉन बाहर नहीं निकलेगा, कोई भी फोटॉन बाहर नहीं निकलेगा। और यही सबसे बड़ा फेलियर था इलेक्ट्रॉन एमिशन में लाइट की वेव थ्योरी का, क्योंकि वेव में यह कहा जाता है कि एनर्जी जो होती है वो वेव के फॉर्म में होती है, ठीक है। तो जब वो इलेक्ट्रॉन्स के ऊपर गिर रही होती है एनर्जी, सोचो वेव के हिसाब से क्या होना चाहिए था कि इलेक्ट्रॉन के ऊपर एनर्जी गिरनी चाहिए थी, धीरे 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 वो इलेक्ट्रॉन एनर्जी एक्यूमुलेट करता एक्यूमुलेट करता एक्यूमुलेट करता, और एक समय ऐसा आ जाता कि उसके पास इतनी एनर्जी हो जाती कि वो एमिट कर जाता, वो मेटल सरफेस छोड़ के बाहर निकल जाता। लेकिन वो तो हुआ ही नहीं। इसको हमने यहां पे 1000 वाट लगा दिया, 2000 वाट लगा दिया, 10000 वाट का बल्ब वन लगा दिया, यहां से कोई इलेक्ट्रॉन बाहर निकला ही नहीं। तो सवाल पैदा हुआ कि भैया वेव थ्योरी तो इस इलेक्ट्रॉन एमिशन को एक्सप्लेन नहीं कर पा रही है, और अगर वेव थ्योरी इस इलेक्ट्रॉन को एमिशन नहीं कर पा रही है तो हम इसको पार्टिकल नेचर से एक्सप्लेन करेंगे। और तभी डी ब्रॉगली ने कह दिया कि wave nature and particle nature are mutually exclusive, मतलब if you are capable enough to notice particle nature तो वहां वेव नहीं दिखाई देगा, और अगर वेव नेचर नोटिस कर पा रहे हैं तो वहां पार्टिकल नेचर दिखाई नहीं देगा। बोलो बात समझ आ रही है? बात समझ आ रही है तो बोलेंगे भैया भारत माता की जय। बल्ब टू का एनालिसिस क्या निकला? बल्ब टू का analysis of bulb two, analysis of bulb two, analysis of bulb two निकला कि एनर्जी ऑफ फोटॉन थ्रेशोल्ड से ज्यादा है। एक फोटॉन की एनर्जी गिर, जब यहां गिर रही है तो इन इलेक्ट्रॉन्स की जो अपनी थ्रेशोल्ड एनर्जी है उससे ज्यादा है, इसको थ्रेशोल्ड एनर्जी कहा जाता है। तो भैया इलेक्ट्रॉन एमिट होगा, इलेक्ट्रॉन एमिशन टेक्स प्लेस।
Electron emission takes place. और यहां क्या फेल हो गया? यहां फेल हो गया, फेल हो गया क्या सर? फेल हो गया वेव नेचर ऑफ लाइट। पूरा ज्ञान देंगे भैया, पूरा सिखा के जाएंगे। वेव नेचर ऑफ लाइट मित्र यहां फेल हो गया। अरे बात समझ आ रही है कि नहीं? अरे बोलो बात समझ आ रही है कि नहीं? जब बल्ब वन जो था इसके फोटॉन्स कमजोर थे, ठीक है, हमने 50 वॉट के बाद 100 वॉट लिया, 1000 वॉट लिया, 10000 वॉट लिया, 50000 वॉट लिया। तो हम जानते हो क्या कर रहे हैं? हम क्या कर रहे हैं? हम नंबर ऑफ फोटॉन्स बढ़ा रहे हैं। नंबर ऑफ फोटॉन्स बढ़ाने से फोटॉन की एनर्जी नहीं बदलेगी। अरे क्लियर है? पावर बढ़ाने का मतलब क्या है याद रखिएगा, अभी बल्ब वन की फिर से एनालिसिस पे आएंगे। हम पावर बढ़ाए हैं तो हम क्या बढ़ाए हैं? हम नंबर ऑफ फोटॉन बढ़ाए हैं। नंबर ऑफ फोटॉन बढ़ाए हैं मतलब एनर्जी ऑफ फोटॉन पे, एनर्जी ऑफ फोटॉन पे कोई फर्क नहीं पड़ा। Energy of photon no change, याद रखिएगा, नो चेंज, याद रखिएगा। पावर बढ़ाने का मतलब होता है नंबर ऑफ फोटॉन्स बढ़ाना, क्योंकि पावर बढ़ रहा है तो इंटेंसिटी बढ़ रहा है, इंटेंसिटी बढ़ रहा है, नंबर ऑफ फोटॉन्स बढ़ रहे हैं, एनर्जी ऑफ फोटॉन पे कोई फर्क नहीं पड़ा। मतलब पहले अब मान लो हम कहें, समझना, मान लो हम कहें, यहां ज्ञान समझना, कॉन्सेप्ट से फील करना, हम कहें यहां पर एक इलेक्ट्रॉन है, इसका थ्रेशोल्ड एनर्जी दो इलेक्ट्रॉन वोल्ट है। कितना इलेक्ट्रॉन वोल्ट है? दो इलेक्ट्रॉन वोल्ट। अगर हम यहां से फोटॉन गिराएं एक इलेक्ट्रॉन वोल्ट का, तो बोलो क्या यहां से कोई इलेक्ट्रॉन बाहर निकलेगा? यस या नो? यस या नो? अंकित कुमार कह रहे हैं sorry sir I am late, nothing to worry bro, I am here. अभी जहां से शुरू करो, जब जागो वही सवेरा, अभी तो बहुत बेसिक बेसिक चल रहा है, ठीक है। पार्टिकल नेचर फेल हो गया ना, अरे पगला है क्या, वेव नेचर फेल हो गया गधा। पार्टिकल नेचर तो सर्वाइव कर रहा है, वेव नेचर फेल हो गया। वेव नेचर क्या कहता है? वेव नेचर कहता है कि जो एनर्जी है वो वेव के फॉर्म में है, तो इलेक्ट्रॉन को एनर्जी सोखनी चाहिए। अरे बात समझ आ रही है? और सोखते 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 एक समय ऐसा आएगा कि इलेक्ट्रॉन की एनर्जी उसके थ्रेशोल्ड से ज्यादा हो जाएगी तो वो एमिट हो जाएगा। लेकिन, लेकिन सोचो, हम एक इलेक्ट्रॉन वोल्ट का, एक इलेक्ट्रॉन वोल्ट का अब यहां पे 100 फोटॉन गिराएं, चाहे पर सेकंड हजार फोटॉन गिराएं, चाहे पर सेकंड हम ten to the power ten photon गिराएं, यहां से कोई इलेक्ट्रॉन बाहर नहीं निकलेगा। मतलब इलेक्ट्रॉन बाहर कब निकलेगा? जब इसके ऊपर गिरने वाले जो फोटॉन्स हैं, ध्यान से देखिएगा, इसके ऊपर जब गिरने वाले फोटॉन्स हैं, इन फोटॉन्स की जो एनर्जी होगी वो क्या होगी? ये ग्रेटर देन दो इलेक्ट्रॉन वोल्ट होगी। अगर दो इलेक्ट्रॉन वोल्ट से, दो इलेक्ट्रॉन वोल्ट से ज्यादा एनर्जी के फोटॉन गिरेंगे तो यहां से एमिशन, इलेक्ट्रॉन का एमिशन हो सकता है। होगा ये भी जरूरी नहीं है, हो सकता है, होगा कंपल्सन है, ये जरूरी नहीं है। बोलो ये बात समझ आई क्या?
शिवांश कह रहे हैं love from sure selection batch, बस्ती का शिवांश। अरे भाई मुझे याद है हम लोगों की बात बात हुई थी। अरे बोलो यहां तक कहानी क्रिस्टल क्लियर है तो भैया कमेंट बॉक्स में बोलेंगे भारत माता की जय। तो इस ऑब्जर्वेशन से हमने कहा कि for electron emission, for electron emission, अरे बात समझ आ रही है, एटलीस्ट क्या होना चाहिए, एटलीस्ट एनर्जी ऑफ फोटॉन जो है वो थ्रेशोल्ड एनर्जी से ज्यादा होना चाहिए। फाई को क्या कहा जाता है, ये कहा जाता है threshold energy of, threshold energy of electron of electron of metal plate. अरे भैया बोलो क्लियर है क्या? मतलब अगर मैं मान लो सरकारी बाबू, मेरी लिमिट है 500 रुपया, कि मतलब मुझे 500 रुपया मिलेगा तभी हम काम करेंगे। अब 100 लोग आ गए मेरे पास काम करने वाले, काम कराने वाले, सब लोग मुझे 100-100 रुपया दे रहे हैं, हमारा ईमान नहीं डोला, हम कहे नहीं भैया हमारा स्टैंडर्ड सेट है, 500 रहेगा तभी काम होगा, नहीं तो काम नहीं होगा। तो ये इलेक्ट्रॉन का यही कहानी है। ये इलेक्ट्रॉन एक ऐसा बाबू है, सरकारी बाबू है, जो कहता है कि जब तक हमारे थ्रेशोल्ड से ज्यादा एनर्जी नहीं दोगे हम हिलेंगे नहीं यहां से, और हमारे थ्रेशोल्ड से ज्यादा एनर्जी हमको दोगे तो हम हिल भी सकते हैं और नहीं भी हिल सकते हैं। अच्छा, ये अपने पास पहली ऑब्जर्वेशन हो गई, ठीक है। अच्छा, दूसरी ऑब्जर्वेशन की अगर, अगर मान लो मैं कहूं energy of photon is greater than phi, ठीक है, electron emission, electron emission, electron emission must takes place, electron emission must takes place. ये बता दो भैया ट्रू और फॉल्स, ट्रू और फॉल्स। देखा कौन आंसर कर पाता है। हम कह रहे हैं, हम कह रहे हैं, क्या कह रहे हैं कि फोटॉन का एनर्जी थ्रेशोल्ड से ज्यादा है। अब बताओ यहां पर 100% फिक्स है, इलेक्ट्रॉन का एमिशन होगा कि नहीं होगा? बस्ती से, मैं बनकटी से हूं। अच्छा, रितेश जी कह रहे हैं बस्ती में हमारा गांव है एकमा, जानते हैं कि नहीं? बनकटी के पास ही तो है। ओहो, क्या बात है, क्या बात है, बहुत बढ़िया यार, क्या बात है, तो जान पहचान के लोग निकल गए यार, बहुत सही, क्या बात है, फॉल्स है यार, बहुत बढ़िया बच्चों, देख के अच्छा लगा तुम लोगों को यार कि तुम्हें पल्ले पड़ रहा है फॉल्स। क्यों फॉल्स सर, क्यों फॉल्स सर? अब सोचो, सोचो फॉल्स क्यों? गिरने वाले फोटॉन की एनर्जी अगर इलेक्ट्रॉन के थ्रेशोल्ड से ज्यादा है, अगर गिरने वाले फोटॉन की एनर्जी इलेक्ट्रॉन के थ्रेशोल्ड से ज्यादा है तो यहां से इलेक्ट्रॉन निकलना ही चाहिए। आप कह रहे हैं नहीं निकलना चाहिए, क्यों नहीं निकलना चाहिए? उसके पीछे कारण है कि समझिए, अगर ये मेटल प्लेट है तो इसमें जो नंबर ऑफ फ्री इलेक्ट्रॉन्स हैं इनकी क्वांटिटी बहुत ज्यादा है कि बहुत कम है? सर मेटल प्लेट है, एक मोल में ही कितने नंबर ऑफ एटम्स होते हैं? सर 6.023 into ten to the power 23 atoms होते हैं। अश्वित त्रिपाठी कह रहे हैं कानपुर के हैं सर, अरे बहुत बढ़िया, क्या बात है, लखनऊ में घर है हमारा।
जीवन बिताए हम लखनऊ में, अपना पूरा जवानी खपाए हैं, ठीक है। चलो देखो क्या होता है कि जब ज्यादा एनर्जी का फोटोन गिर रहा है, ये फोटोन की एनर्जी इस इलेक्ट्रॉन के थ्रेशोल्ड से ज्यादा है, तो भी ये इलेक्ट्रॉन यहां से बाहर नहीं निकल रहा। कई बार लगभग जानते हो इलेक्ट्रॉन एमिशन का क्या रेशियो होता है, ten to the power five to ten to the power six photon पर एक इलेक्ट्रॉन का एमिशन होता है। One electron emission takes place. अरे भाई साहब, इतने ज्यादा नंबर में फोटॉन्स गिरते हैं तो एक इलेक्ट्रॉन निकलता है, तो एनर्जी जाती कहां है? इतने फोटॉन्स की एनर्जी जाती कहां है? गिर तो इसी मेटल प्लेट के इलेक्ट्रॉन्स के ऊपर रही है, तो जा किधर रही है? तो जा रही है भाई, जब ये इसके ऊपर गिर रहा है ना इलेक्ट्रॉन, तो इस इलेक्ट्रॉन के पास क्राउडिंग बहुत ज्यादा है। जब ये फोटॉन इसको हिट किया, जब ये फोटॉन इसको हिट किया, ये उड़ने की कोशिश कर रहा था, तब तक अपने पड़ोसी वाले से लड़ गया। जैसे पड़ोसी वाले से लड़ गया, इसने कोलिजन की वजह से अपनी कुछ एनर्जी उसको ट्रांसफर कर दी। फिर इसको लगा रहे यार मेरी एनर्जी कम हो गई, अब मैं नहीं उड़ूंगा, फिर से वो वहीं बैठ गया। इस कोलिजन का जो अकरेंस है वो बहुत ज्यादा है। क्यों? क्योंकि सर अगर एक मोल एटम, एक मोल एटम में 6.023 into ten to the power 23 atoms हैं, अगर एक एटम पे एक ही फ्री इलेक्ट्रॉन है तो कितने ज्यादा फ्री इलेक्ट्रॉन हो जाएंगे, मतलब कोलिजन कितना फ्रीक्वेंट हो जाएगा। इसी वजह से जब तुम किसी मेटल प्लेट को धूप में उठा के रख देते हो तो वो गर्म हो जाता है। कैसे गर्म हो जाता है? फोटॉन्स गिर रहे हैं, फोटॉन्स गिर रहे हैं, वो जब इलेक्ट्रॉन्स को हिट कर रहे हैं ना, तो वो इलेक्ट्रॉन क्या कर जा रहा है, अपने पड़ोसी से कोलाइड कर जा रहा है। कोलाइड करने की प्रोबेबिलिटी बहुत ज्यादा है as compare to direct electron के साथ कोलिजन हुआ और इलेक्ट्रॉन उड़ के बाहर आ गया। अरे फील आ रहा है? अगर फील आ रहा है तो कमेंट बॉक्स में बोल देना भारत माता की जय। अरे आ रहा है क्या? अरे आ रहा है क्या? बोल भाई, बोल भाई, जल्दी बोलेंगे भैया, जल्दी बोलेंगे भैया। हाँ भाई अभिजीत वाघमारे कह रहे हैं सर आपने प्रोटॉन में बताया था सर। हाँ भाई बहुत बढ़िया, वेरी गुड। प्रोटॉन में तो हम सब पढ़ाए हैं, प्रोटॉन में तो हम सब कुछ बहुत डिटेल में बहुत क्रिस्टल क्लियर तरीके से पढ़ाए हैं, ठीक है। चलो आ जाओ, हाँ चलो भाई, चलो भाई, चलो, बहुत बढ़िया। तो जब यहां पर, यहां पर ये फोटॉन्स गिर रहे हैं, जब यहां पर ये फोटॉन्स गिर रहे हैं तो इलेक्ट्रॉन का एमिशन हो ये जरूरी नहीं है, हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता है। अगर होने की प्रोबेबिलिटी हुई तो वो क्या होगा, ten to the power five photons मिलके एक इलेक्ट्रॉन को बाहर निकाल पाते हैं। अरे ठीक है, यस सर, सर सारे चैप्टर होंगे ना, हाँ बेटा सारे चैप्टर होंगे स्वयंवर में, ठीक है, फील आ रहा है। चलो भाई बहुत बढ़िया, ऐसे बोल बोल के पढ़ेंगे। भारत माता की जय। इस बोर्ड पे जितना लिखे हैं सब कुछ क्रिस्टल क्लियर समझ आ रहा है, तो धीरे धीरे कहानी को आगे बढ़ाएं, धीरे धीरे कहानी को आगे बढ़ाएं। बोलो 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 भैया, बोलो भैया, यस सर, चलो सर, चलो देखो। तो अभी तक हमने क्या सीखा? अभी तक हमने सीखा कि सर अगर हम पावर बढ़ा रहे हैं, इसका मतलब हम इंटेंसिटी बढ़ा रहे हैं, इसका मतलब हम नंबर ऑफ फोटॉन्स फॉलिंग बढ़ा रहे हैं, नंबर ऑफ फोटॉन्स फॉलिंग बढ़ा रहे हैं। अरे बात समझ आ रही है क्या? अच्छा, इसका मतलब एनर्जी ऑफ फोटॉन, Energy of photon, photon की एनर्जी पे क्या फर्क पड़ेगा? सर फोटॉन की एनर्जी पे कोई चेंज नहीं होगा। Energy of photon, energy of photon में कोई चेंज नहीं हुआ। अरे क्लियर, अरे क्लियर है, चलो बहुत बढ़िया। अब ध्यान से देखना, अब ध्यान से सुनना, ये तो अपने पास कहानी हो गई। अच्छा अगर मान लो मैं कहूँ कि energy of photon less than work function है, अगर energy of photon less than work function है, बहुत अच्छे से फील करना sir, I am from proton sir, Tejas था सर, तेजस, बहुत बढ़िया भाई, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, वेरी गुड वेरी गुड। चल भाई आजा, देख भाई energy of photon is less than work function, तो अगर आप पावर बढ़ाएँगे तो आप इंटेंसिटी बढ़ाएँगे, मतलब आप नंबर ऑफ फोटॉन्स फॉलिंग बढ़ा रहे हैं, नंबर ऑफ फोटॉन्स फॉलिंग बढ़ा रहे हैं, इससे एमिशन पर कोई फर्क नहीं पड़ेगा। एमिशन होगा क्या? एमिशन होगा क्या? No sir, does not takes place, does not takes place. यहां तक कहानी हमको क्रिस्टल क्लियर हो गई, यहां तक कहानी हमको क्रिस्टल क्लियर हो गई। अब दूसरी बात क्या, अगर हमारा energy of photon work function से ज्यादा है, सुनना, अगर हमारा energy of photon work function से ज्यादा है, मान लीजिए हम कहें कि ये हमारे पास एक हमारी मेटल सरफेस है, इस मेटल सरफेस में ये फ्री इलेक्ट्रॉन्स हैं, अरे क्लियर है, इनके ऊपर खूब सारे फोटॉन्स गिरे, देखना इनके ऊपर खूब सारे फोटॉन्स गिरे, तो जब ये फोटॉन्स गिरे तो इन फोटॉन्स की एनर्जी कितनी थी sir? H C by lambda, या कह लीजिए एच एफ। ये क्या है सर? Energy of photon. अरे क्लियर है। और ये जो एनर्जी ऑफ फोटॉन है ये किससे बड़ी है सर? ये थ्रेशोल्ड से बड़ी है। तो पॉसिबिलिटी है कि यहां से एक इलेक्ट्रॉन बाहर निकल जाए, तो जो इलेक्ट्रॉन यहां से बाहर निकलेगा इस इलेक्ट्रॉन की अपनी कुछ काइनेटिक एनर्जी होगी। तो ये जो काइनेटिक एनर्जी होगी इलेक्ट्रॉन की, ये क्या बताएगी सर? सर काइनेटिक एनर्जी जो है ये किसके बराबर होगी सर? ये बराबर होगी एनर्जी ऑफ फोटॉन माइनस इस एनर्जी का थ्रेशोल्ड एनर्जी। अरे क्लियर है क्या? इस इलेक्ट्रॉन का थ्रेशोल्ड एनर्जी। अरे सर इस थ्रेशोल्ड एनर्जी का दूसरा नाम क्या होता है मित्र? इसका दूसरा नाम होता है वर्क फंक्शन। बोलो बात समझ आ रही है क्या? कनिष्क कह रहे sir I am student of proton jee. Very good भाई, वेरी गुड, बहुत बढ़िया, इतना सारा प्यार, thank you भाई, thank you. चलो आ जाओ आ जाओ आ जाओ, पढ़ते हैं सीखते हैं। अरे भैया ये 200 लाइक्स पे अटका हुआ है, इसको 250 पहुंचा दो यार, थोड़े सब्सक्राइबर्स बढ़ा दो यार, तो मुझे भी थोड़ा अच्छा लगेगा भाई यार। थोड़ा मास्टर का भी तो मोटिवेशन बढ़ाओ तुम लोग, तभी तो इतना एनर्जी झोंक के पढ़ाएगा, तभी तो सब कुछ दिमाग में सेट करवाएगा। Kinetic energy that is energy of photon minus work function. ओह ओह ओह, इसके पास अपनी एनर्जी है। कितनी एनर्जी है सर? ये जो फाई है ना, इसको हम वर्क फंक्शन कहते हैं, वर्क फंक्शन कहते हैं, इसको थ्रेशोल्ड एनर्जी कहते हैं, और ये बराबर होता है एच एफ नॉट के। और एफ नॉट को क्या कहते हैं सर? एफ नॉट को कहते हैं थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी। क्या कहते हैं भैया? इसको कहते हैं थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी, और ये बराबर होता है H C by lambda naught के। अच्छा सर, लैम्डा नॉट को क्या कहेंगे सर? लैम्डा नॉट को कह देंगे हम थ्रेशोल्ड वेवलेंथ। ओहो हो हो, ओहो हो, बहुत बढ़िया सर, बहुत बढ़िया सर। अब जाके इलेक्ट्रॉन एमिशन का फील आ रहा है, और अगर फील आ रहा है तो बोलो हम अगली स्लाइड पर चलें क्या? बोलो फील आ रहा है तो अगली स्लाइड पर चलें क्या? हाँ सर, चलिए सर, चलिए सर। देखिए sir, energy, kinetic energy of emitted electron किसके बराबर हो गया सर? ये बराबर हो गया H F minus H F naught के। काइनेटिक एनर्जी किसके बराबर हो गया? H F minus H F naught के। मतलब sir H C by lambda minus H C by lambda naught के। मतलब काइनेटिक एनर्जी को हम चाहें तो ऐसे भी लिख सकते हैं, 12400 upon lambda in angstrom minus one upon lambda naught in angstrom. बोलो क्लैरिटी है क्या? अरे बोलो क्लैरिटी है क्या? अगर है तो कमेंट बॉक्स में चलाएंगे भारत माता की जय। ठीक है, हाँ सर, बीएम के जे। क्या मास्टर साहब, मास्टर साहब चला दीजिएगा बीएम के जे, भारत माता की जय। क्या बात, क्या बात है भैया, बहुत बढ़िया। चलो चलो चलो, अभी कहां, अभी तो शुरुआत है, अभी तो बस अंगड़ाई है, आगे बहुत लड़ाई है। ठीक है भैया, अभी क्या है, अभी तो बस अंगड़ाई है, आगे बहुत लड़ाई है। चलो भाई, चलो भाई, आ जाओ आ जाओ आ जाओ, बहुत बढ़िया। देखो ये तुम्हारे पास काइनेटिक एनर्जी हो गया 12400। यहां जो एनर्जी आ रही थी काइनेटिक एनर्जी, वो किसमें आ रही थी सर? जूल में। ऊपर भी किसमें? जूल में। सर यहां किसमें आएगी? Kinetic energy will be in electron volt. यही वाला फॉर्मूला हम ज्यादा कोशिश करेंगे यूज करने का, जिससे हमको थोड़ा फायदा हो जाएगा। ठीक है, चलो बहुत बढ़िया, कैलकुलेशन हमारा थोड़ा आसान हो जाएगा। अब यहां ध्यान से देखना, अब यहां ध्यान से देखना, ओहो, यहां पर अगर मैं कहूं कि मेरा energy of photon work function से ज्यादा है, energy of photon work function से ज्यादा है, तभी तो ये फॉर्मूला रोल में आएगा। और ये रही आपकी मेटल सरफेस। देखो एक ही चीज चार बार रिपीट कर रहे हैं ताकि दिमकवा के भेजवा में एकदम से जाकर ऐसे बैठ जाए कि jee mains तक तो ना ही निकले। ठीक है, आ जाओ आ जाओ आ जाओ, सिखाते हैं तुमको, जादू सिखाते हैं तुमको। हम कह रहे हैं कि यहां पर फोटॉन्स गिर रहे हैं इन इलेक्ट्रॉन्स के ऊपर। अगर मैं कहूं कि मैं पावर बढ़ा रहा हूं, मास्टर साहब इसका मतलब क्या है? मैं इंटेंसिटी बढ़ा रहा हूं। इसका मतलब क्या है? मैं नंबर ऑफ फोटॉन्स बढ़ा रहा हूं। इसका मतलब क्या है? फोटॉन की एनर्जी पर कोई फर्क पड़ेगा क्या? फोटॉन एनर्जी पर कोई फर्क पड़ेगा क्या? फोटॉन एनर्जी पर कोई फर्क नहीं पड़ेगा। नो चेंज समझ जाइएगा। इससे अगर हम आपसे एक सवाल पूछ लें कि नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स एमिशन पे फर्क पड़ेगा क्या, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन एमिशंस पे फर्क पड़ेगा क्या? सोचो, हमने कहा कि अगर 10 टू द पावर 5 फोटॉन्स मिलकर, 10 टू द पावर 5 फोटॉन्स मिलकर एक इलेक्ट्रॉन को बाहर निकाल रहे हैं, 10 टू द पावर 5 फोटॉन्स मिलकर एक फोटॉन को निकाल रहे हैं। अगर आप नंबर ऑफ फोटॉन बढ़ा दे रहे हो, मतलब 2 into ten to the power 5 कर दे रहे हो, तो आप दो इलेक्ट्रॉन बाहर निकल सकते हैं। तीन गुना कर दोगे तो तीन इलेक्ट्रॉन बाहर निकलेंगे, चार गुना कर दोगे तो चार इलेक्ट्रॉन बाहर निकलेंगे। बहुत अच्छे से सुनना और बहुत अच्छे से समझना। नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन एमिशन क्या होगा sir? Number of electron emission बढ़ जाएगा। ओहो हो, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन एमिशन बढ़ गया, एनर्जी ऑफ एमिटेड इलेक्ट्रॉन के साथ क्या होगा? एनर्जी ऑफ एमिटेड इलेक्ट्रॉन के साथ क्या होगा? एनर्जी ऑफ एमिटेड इलेक्ट्रॉन के साथ क्या होगा? जल्दी बताओ, जल्दी बताओ, जल्दी बताओ, जल्दी बताओ। एनर्जी ऑफ एमिटेड इलेक्ट्रॉन के साथ क्या होगा? यहां से निकलने वाले इलेक्ट्रॉन्स की जो काइनेटिक एनर्जी है बढ़ेगी घटेगी वही रहेगी, बढ़ेगी घटेगी वही रहेगी। जल्दी बोलो भैया, जल्दी बोलो भैया, फटाफट बोलेंगे, फटाफट बोलेंगे। बोल भाई, बोल भाई, बोल भाई, फटाफट चलाएंगे यार, क्या फर्क पड़ेगा? फटाफट बताओ भैया। Constant energy of emitted electron पर नो चेंज। ओ भाई नो भाई, क्यों सर? जब गिरने वाला फोटॉन नहीं बदला, अरे समझो ना, जब एचएफ नहीं बदला, एचएफ नॉट फिक्स है, तो काइनेटिक एनर्जी पे कहां फर्क पड़ेगा? कुछ नहीं पड़ेगा, कुछ नहीं पड़ेगा। काइनेटिक एनर्जी जैसा है वैसा ही रहेगा, काइनेटिक एनर्जी में कोनो बदलाव नहीं होगा। लेकिन अगर, अगर हम थोड़ा सा स्टेटमेंट बदल दें, बहुत अच्छे से सुनिएगा, हम कह रहे हैं कि अब हमने इंटेंसिटी को कांस्टेंट कर दिया, मतलब क्या? मतलब हमने पावर को कांस्टेंट कर दिया, मतलब क्या सर? नंबर ऑफ फोटॉन्स को कांस्टेंट कर दिया। अरे क्लियर है? नंबर ऑफ फोटॉन्स को भाई साहब हमने कांस्टेंट कर दिया। नंबर ऑफ फोटॉन्स को कांस्टेंट करने का क्या मतलब है? क्या मतलब है? गिरने वाले फोटॉन्स का नंबर अगर कांस्टेंट हो गया तो नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन एमिशन भी क्या होगा sir? Number of electron emission भी कांस्टेंट हो जाएगा। ओह, लेकिन सोचो अगर हम एनर्जी ऑफ फोटॉन को बढ़ा दें, समझ रहा, ऐसे लिखते रहे, गड़बड़ाना मत। हाँ सर, अगर हम एनर्जी ऑफ फोटॉन को बढ़ा दें, सोचो एनर्जी ऑफ फोटॉन को, हम ये सब कांस्टेंट रख रहे हैं, सब ऊपर वाला कांस्टेंट है, अब एनर्जी ऑफ फोटॉन को बढ़ा रहे हैं, इसका मतलब क्या है? इसका मतलब क्या है? नंबर ऑफ फोटॉन्स पे कोई फर्क पड़ेगा क्या?
नंबर ऑफ फोटॉन्स पे कोई फर्क पड़ेगा क्या? No sir, number of photon में कोई चेंज नहीं होगा। किसमें चेंज होगा सर? फोटोन की एनर्जी में। फोटोन की एनर्जी, फोटोन की एनर्जी क्या होगा सर? फोटोन की एनर्जी बढ़ जाएगी मास्टर साहब। अगर फोटोन की एनर्जी बढ़ गई तो एमिटेड इलेक्ट्रॉन की काइनेटिक एनर्जी, एमिटेड इलेक्ट्रॉन की, एमिटेड इलेक्ट्रॉन की काइनेटिक एनर्जी पर क्या फर्क पड़ेगा सर? एमिटेड इलेक्ट्रॉन की काइनेटिक एनर्जी बढ़ जाएगी। बोल समझ आया? आया तो बोलेंगे भैया भारत माता की जय। बोल भाई, बोल भाई, जल्दी बोलेंगे यार, जल्दी बोलेंगे भैया। 20 नंबर ना दिमाग में बैठा दिए सेशन के एंड तक जाते जाते तो हमारा नाम ब्रह्मानंद राय नहीं, बड़ा नाम है, ठीक है। 20 नंबर सेट करके जाएंगे सर, 20 नंबर एकदम दिमाग में बिठा के जाएंगे sir. Yes sir, yes sir. चलो भैया फोड़ते हैं, लगे रहते हैं एकदम हिम्मत के साथ, बांध के बैठे रहो, पड़े रहो, देख लो पूरी स्लाइड अच्छे से। अब हम कहे, अब हम कहे एक काम करो, एक काम क्या करो, एक काम क्या करो, इसी वाली कंडीशन पे बने रहो कि energy of photon work function से बड़ा है, तो मतलब काइनेटिक एनर्जी किसके बराबर होगा sir? H F minus H F naught के बराबर होगा। हम कहे काइनेटिक एनर्जी वर्सेस फ्रीक्वेंसी का ग्राफ हमको देखना है, हमको देखना है कि काइनेटिक एनर्जी वर्सेस फ्रीक्वेंसी का ग्राफ क्या होगा। तो लो भैया ये एक्स एक्सिस, तो लो मास्टर ये वाई एक्सिस, हम कह रहे हैं ये है हमारी काइनेटिक एनर्जी, हम कह रहे हैं ये है हमारी फ्रीक्वेंसी। काइनेटिक एनर्जी कौन से एक्सिस पे है सर? वाई पे। सर ये एम एक्स हो जाएगा और ये क्या हो जाएगा सर? सी। अरे क्लैरिटी है, अरे क्लैरिटी है, अरे क्लैरिटी है सर। ये सीरीज को फॉलो करके JEE mains क्लियर हो सकता है क्या? हो जाएगा भाई, बहुत आराम से हो जाएगा, बहुत आराम से हो जाएगा। समझो हम यही कहे हैं अभी तक मित्र कि अगर हम गिरने वाले फोटोन की एनर्जी बढ़ा देंगे, हाँ ऑब्वियस सी बात है उसकी एनर्जी थ्रेशोल्ड से ज्यादा है, अगर गिरने वाले फोटोन की एनर्जी बढ़ा देंगे तो काइनेटिक एनर्जी ऑफ इलेक्ट्रॉन बढ़ जाएगा। तो वो कैसे वेरी करता है? हम जानते हैं कि भैया एनर्जी अगर हम बढ़ाएंगे तो फ्रीक्वेंसी बढ़ेगा, तो एमिटेड इलेक्ट्रॉन का काइनेटिक एनर्जी बढ़ेगा। सोचो फिजिक्स से सोचो, जब तुम्हारा गिरने वाले फोटोन का, सुनना, गिरने वाले फोटोन का जो एनर्जी था वो इससे एच एफ नॉट से कम था, कोनो काइनेटिक एनर्जी आएगा क्या? नहीं सर। काइनेटिक एनर्जी कितना होगा? जीरो। कब तक जीरो रहेगा? जब तक आपकी फ्रीक्वेंसी बढ़कर कितनी ना हो जाए, एफ नॉट, बढ़कर कितनी ना हो जाए, एफ नॉट। और एफ नॉट के बाद जो इलेक्ट्रॉन निकलेगा उसकी काइनेटिक एनर्जी बढ़ती जाएगी अगर आप फ्रीक्वेंसी बढ़ाते जाएंगे। इक्वेशन ऑफ स्ट्रेट लाइन, ये एंगल हो जाएगा थीटा, इस थीटा को हम कहते हैं slope, that is equal to tan theta, और इक्वेशन में स्लोप एम होता है। अगर आप कंपेयर करेंगे तो किसके बराबर होगा सर? एच के बराबर होगा। अच्छा, जब ये एफ को हम जीरो रखेंगे तो kinetic energy minus H F naught निकल के आएगी, जिसको स्ट्रेट लाइन के लैंग्वेज में इंटरसेप्ट कहा जाता है। क्या कहा जाता है भैया? इनको इंटरसेप्ट कहा जाता है। ये माइनस एच एफ नॉट है, समझ रहे हैं क्या है ये? ये माइनस एच एफ नॉट है। सवाल कह देगा कि एक ग्राफ ड्रॉ था काइनेटिक एनर्जी वर्सेस फ्रीक्वेंसी का, सुनिएगा, सवाल कह देगा द इंटरसेप्ट ऑफ, क्वेश्चन देखिए, the intercept of, the intercept of, the intercept of, ठीक है, of kinetic energy versus frequency graph, frequency graph is 2, ठीक है, एसआई यूनिट, यूनिट भी नहीं देगा, यूनिट भी नहीं देगा, एसआई यूनिट कहेगा find threshold frequency of the, find the threshold, threshold frequency of the metal surface, threshold frequency of metal surface. ले भैया, अब इंटरसेप्ट का हम तो नाम ही नहीं सुने हैं, तो ये सवाल कहां से लगाएंगे? अब सोचो, जिसने थोड़ा सा ध्यान दिया होगा, अपने भेजे पर जोर दिया होगा, उसको क्या पता है एच एफ नॉट, क्या पता है एच एफ नॉट। अरे बात समझ आ रही है, ये किसके बराबर है सर? ये दो एसआई यूनिट का मतलब जूल, किसके बराबर भैया? जूल के बराबर। एफ नॉट निकाल सकते हो क्या? That will be the threshold frequency. F naught निकाल सकते हो, थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी हो जाएगा। कितना हो जाएगा भैया, कितना हो जाएगा सर? एफ नॉट की वैल्यू हमारे पास आ जाएगी 2 divided by H Planck constant sir कितना, 6.6 into ten to the power minus thirty four. ये तुम्हारे पास एफ नॉट आ गया हर्ट्ज या पर सेकेंड। ये देखो, इतना बढ़िया सा छोटा सा सवाल ये jee mains में पूछ लिया जाता है और बहुत लोगों से गलत हो जाता है क्योंकि आप जानते ही नहीं है कि इंटरसेप्ट एच एफ नॉट होता है। अरे समझ रहे हैं? अच्छा दूसरा और ध्यान दीजिए इस ग्राफ में, ये स्लोप, स्लोप क्या है? Slope of kinetic energy, kinetic energy versus kinetic energy versus frequency के ग्राफ में क्या है सर? स्लोप क्या है सर? स्लोप एच है सर। ये क्या है? प्लैंक कांस्टेंट है। मतलब क्या रहेगा सर? कांस्टेंट रहेगा। मतलब एक मेटल की जगह हम दूसरा मेटल लगा दें। मान लीजिए हमने कहा, हमने कहा कि अब हम दूसरा मेटल यूज कर रहे हैं जहां से इलेक्ट्रॉन बाहर निकल रहा है। अगर दूसरा मेटल आप यूज कर रहे हैं तो क्या होगा? अगर उसकी threshold frequency F naught dash जो एफ नॉट से छोटी, एफ नॉट से बड़ी, F naught dash F naught से बड़ी है, तो यहाँ एफ नॉट डैश के बाद इलेक्ट्रॉन का एमिशन होगा, और जौन इलेक्ट्रॉन निकलेगा ना बच्चा, जौन इलेक्ट्रॉन निकलेगा ना बच्चा, वो इलेक्ट्रॉन का जब आप काइनेटिक एनर्जी का प्लॉट बनाएंगे तो ऐसे ही बनेगा, और ये दोनों लाइन एक दूसरे के पैरेलल होगी, क्योंकि यहां भी जो स्लोप होगा वो भी स्लोप क्या है, एच है। टैन थीटा किसके बराबर है सर? टैन थीटा एच के बराबर है, प्लैंक कांस्टेंट के बराबर है। दोनों लाइन एक दूसरे के पैरेलल होगा। अगर हमारी बात तुम्हारे तक पहुंची है तो कमेंट बॉक्स में जरूर बोलना भारत माता की जय। हाँ, स्वयं स्वयं कलाल कह रहे हैं नेगेटिव कहा गया, गणित नहीं पढ़ रहे हैं, फिजिक्स पढ़ रहे हैं। माइनस एच एफ नॉट आने का मतलब ये kinetic energy minus H F naught है। ये एच एफ नॉट की वैल्यू हमको इसके मैग्नीट्यूड से मिल जाएगी, जो थ्रेशोल्ड एनर्जी कहलाएगा, और वहां से हम एफ नॉट निकालेंगे जो हमारा थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी कहलाएगा। ब्रह्मांड रहा है, अरे अब वाघ मरे तेजस यार, तू गधेड़ा है क्या, मेरा नाम खराब कर रहा है, नाम बिगाड़, नाम बिगाड़ रहा हूं ब्रह्मांड। ऐसे मैं पहले पहले दिन कॉलेज गया तो मेरा टीचर कहता ब्रह्मचंद, उसको मेरा नाम ही नहीं लेने आता, ब्रह्मचंद क्या होता है भाई, मेरा इतना बढ़िया नाम है यार मेरा, B R A H M A N A N D R A I, ये नाम है हमारा, ब्रह्मानंद राय। ठीक है, प्यार से लोग हमको ब्रह्मा सर या बीएन सर बुलाते हैं। ठीक है, ये दो हमारे प्यारे नाम है, घर वाले भी हमको ब्रह्मा बुलाते हैं। ठीक है, अब बीवी क्या बुलाती है, अरे इधर आ, नाम भी नहीं लेती है, है। चल भाई, आनंद मित्र कह रहे हैं सर I am आनंद, मेरे छोटे भाई का नाम आनंद है, बहुत बढ़िया। चलो भाई आ जाओ, आ जाओ पढ़ाई करते हैं। देखो भाई, देखो भाई, देखो भाई, यहां तक कहानी अपने को क्रिस्टल क्लियर हो गई, ये सारा ग्राफ व्राफ हमको बहुत अच्छे से समझ आ गया, अब हमको कोई दिक्कत नहीं है। बोलो क्लियर है, बोलो क्लियर है, यस या नो? क्या emission of electron crystal clear है? जल्दी बोल दो, अगर क्लियर है तो बोलना भारत माता की जय। ठीक है, शिवा शिव शंकर कह रहे हैं सर एक बार वापस ग्राफ, एक बार वापस ग्राफ। अरे भाई कहां है एक बार वापस ग्राफ भैया, कहां है इस ग्राफ में? इक्वेशन ऑफ स्ट्रेट लाइन ही तो लिखे हैं, इक्वेशन ऑफ स्ट्रेट लाइन ही तो लिखे हैं। अब समझिए, जब हम एमिशन ऑफ इलेक्ट्रॉन पर डाले ना, जब हम एमिशन ऑफ इलेक्ट्रॉन पर डाले ना, तो हमको तीन समस्याएं आई, तीन समस्याएं आई जब इसको हम पार्टिकल नेचर की जगह वेव नेचर से जस्टिफाई करने की कोशिश कर रहे थे। सुनिएगा, ये हम ज्ञान बांट रहे हैं, थोड़ा सा ज्ञान सुनिएगा, क्या है ये ज्ञान। पहला ज्ञान इंटेंसिटी प्रॉब्लम जो हम आपको समझाए थे, क्या कि अगर, अगर लाइट जो है वो एक वेव होती, समझो मैं एक इलेक्ट्रॉन हूं बैठा हुआ, लाइट क्या है, अगर एक वेव है तो मुझे एक जूल की एनर्जी मिली मैंने एब्जॉर्ब किया, दो जूल की एनर्जी मिली मैंने एब्जॉर्ब किया, तीन जूल की एनर्जी मिली मैंने एब्जॉर्ब किया।
अगर मेरा यहां से उठने का थ्रेशोल्ड मान लो पांच जूल है, तो चार जूल तक, साढ़े चार जूल तक हम कहीं नहीं हिले, और पांचवें जूल की जब एनर्जी पड़ी तो हमको लगने लगा, समझो समझो, ठंडी का मौसम है, सब लोग धूप खाने बैठते हैं, थ्रेशोल्ड वहीं से फील करना, थ्रेशोल्ड वहीं से फील करना, धूप खाने बैठते हैं, एनर्जी गिरी और गिरी और गिरी, धूप बढ़ रही है, बढ़ रही है, बढ़ रही है, बढ़ रही है। अरे क्लियर, अरे क्लियर है भैया, अरे क्लियर है भैया, हाँ सर धूप बढ़ रही है। एक समय इतना तेज हो जाती है कि हम उठ के भाग जाते हैं धूप में से। ऐसा होना चाहिए था, जो मेटल के अंदर इलेक्ट्रॉन्स थे उनके साथ ऐसा होना चाहिए था कि अगर उनके ऊपर एनर्जी वेव की तरह गिर रही है, जैसे हमारे ऊपर एनर्जी गिर रही है, मान लीजिए ऐसा हम एक इलेक्ट्रॉन है, हमने एनर्जी सोख ली, फिर गिरा और सोख लिया और सोख लिया, तो सोख के कहां जा रहे हैं हम? अपनी एनर्जी धीरे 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 बढ़ा रहे हैं। एक समय ऐसा आएगा कि हमारी एनर्जी बढ़ते बढ़ते हमारे थ्रेशोल्ड को पार कर जानी चाहिए और मुझे उठ के यहां से बाहर चले जाना चाहिए। लेकिन इलेक्ट्रॉन ऐसा नहीं किया। हम सबने देखा, हम सबने देखा कि अगर हम ऐसा फोटॉन ले रहे हैं जिसकी एनर्जी थ्रेशोल्ड एनर्जी से कम है, तो उसका नंबर चाहे कितनों बढ़ा दो, कितनों बढ़ा दो भैया, कौनो फर्क नहीं पड़ने वाला है। बात समझ रहे हो? जितना है उतना ही रहेगा। क्लियर है? यस सर। चलो मास्टर साहब बात समझ आ रही है, इच्छा भर के बात समझ आ रही है। अच्छा उसके बाद क्या हुआ? एक तो यह प्रॉब्लम हुआ जो हमारा वेव नेचर एक्सप्लेन नहीं कर पाया। दूसरा कौन सा प्रॉब्लम हुआ? फ्रीक्वेंसी प्रॉब्लम। वही मतलब कि जब तक आप थ्रेशोल्ड के ऊपर की एनर्जी नहीं देंगे तब तक कोई इलेक्ट्रॉन बाहर नहीं निकलेगा, लेकिन अगर वेव है तो उसको निकल जाना चाहिए। अच्छा एक और प्रॉब्लम है टाइम डिले प्रॉब्लम, जो इसी से रिलेट होती है, जो इसी से रिलेट होती है कि फोटॉन गिरा, खटाक से इलेक्ट्रॉन निकल गया, कोई डिले नहीं हुआ। बात समझ रहे हो? अगर अगर इलेक्ट्रॉन एनर्जी सोखता और सोख के तब बाहर निकलता, तो पहले इलेक्ट्रॉन एनर्जी सोखता जाता, सोखता जाता, सोखता जाता, एक समय लगता जब उसकी एनर्जी थ्रेशोल्ड के ऊपर हो जाती और तब वो एमिट करता, लेकिन उस तरह का कोई टाइम लैग हो नहीं रहा था। तो ये तीनों चीजों को आपका जो वेव नेचर होता है लाइट का, वो एक्सप्लेन करने में असफल रहा। और यही तब हमारा आइंस्टाइन का फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट भौकाली रोल में आता है और वो कहता है, और वो कहता है, क्या कहता है? कहता है कि लाइट एक पार्टिकल है, लाइट वेव नहीं है। लाइट क्या है? लाइट एक पार्टिकल है, लाइट वेव नहीं है। फिर डी ब्रॉगली कहते हैं नहीं, वेव पार्टिकल डुअलिटी एग्जिस्ट करती है, दुनिया में हर चीज से एक एनर्जी निकलती है और वो एनर्जी वेव के फॉर्म में निकलती है और उसको मैटर वेव्स का नाम दिया गया, जिसके बारे में अभी हम आगे भविष्य में बढ़िया चर्चा करेंगे। अब चलो, अब जितना कहानी पढ़े सीखे हैं उस पर बेस्ड हम सवाल लगाते हैं। ये देखो, ये सवाल क्या कह रहा है, मेंस तेरह अप्रैल फर्स्ट शिफ्ट दो हज़ार तेईस का सवाल है। चलो जरा इसको सॉल्व करके आंसर बता दो। तो इसका आंसर क्या है? The difference between threshold wavelength for two metal surfaces A and B having work function phi A 9 electron volt, phi B 4.5 electron volt in nanometre. HC की वैल्यू आपको दे रखी है, एचसी की वैल्यू आपको दे रखी है। आपसे क्या पूछ रहा है, कितना थ्रेशोल्ड वेवलेंथ के बीच का डिफरेंस क्या होगा? The difference between the threshold wavelength for the two metal surfaces A and B having work function phi A and phi B in nanometer is given as. HC की वैल्यू तुमको दे रखी है, मतलब कुछ करना ही है यार, सस्ता सवाल एकदम। सोचो सोचो, फाई ए कितना दे रखा है सर? 9 इलेक्ट्रॉन वोल्ट, किसके बराबर sir? HC by lambda one, not कर लो, लैम्डा नॉट वन कर लो। अच्छा दूसरा कितना दे रखा है? Phi B, that is 4.5 electron volt, ये किसके बराबर हो जाएगा? H C by lambda naught two. अरे निकाल दोगे क्या? ऊपर वाले से लैम्डा नॉट वन निकालो, तो ऐसे वाला फॉर्मूला रख लो, ये वाला मत रखो। कौन सा फॉर्मूला रखेंगे सर? 1242 इलेक्ट्रॉन वोल्ट कह रहा है, 1242 इलेक्ट्रॉन वोल्ट कह रहा है। जब आपका लैम्डा किसमें है? नैनोमीटर में है, तो लैम्डा नॉट वन किसमें है सर? नैनोमीटर में है। अरे क्लियर है। यहां पर कितना? 1242, 1242 lambda naught two in nanometre. अरे भैया यहां से लैम्डा नॉट वन निकालो, यहां से लैम्डा नॉट टू निकालो, और उसके बाद दोनों को मिला जुला के आंसर कर दो। बोलो कर सकते हैं क्या? अरे बोलो कर सकते हैं क्या? बात समझ आ रही है? आंसर बताएंगे भैया, यस या नो में आंसर बताएंगे, यस या नो में आंसर बताएंगे। क्या कर पाएंगे इसको? 138 आंसर आ रहा है क्या? देख लीजिएगा, निकाल लीजिएगा, गणित है सिंपल। अरे भैया इतना बेसिक गणित है, ये तो खुद से कर लोगे यार। हाँ सर कर लेंगे। चलो भैया आ जाओ, अगले सवाल की तरफ चलते हैं। अगला सवाल क्या कहता है? अगला सवाल कह रहा metal expose to a light of wavelength 800 nanometre and it emit a photo electron with certain kinetic energy. ये क्या कर रहा है? ये कुछ फोटो इलेक्ट्रॉन एमिट कर रहा है कुछ स्पेसिफिक काइनेटिक एनर्जी का। The maximum kinetic energy of photoelectron doubles when the light of wavelength 500 nanometer is used. The work function of the metal is, metal का वर्क फंक्शन क्या होगा? पहले काइनेटिक एनर्जी के था, सुनिएगा, पहले काइनेटिक एनर्जी कितना था सर? पहले काइनेटिक एनर्जी हमारा के था। अच्छा सर बहुत बढ़िया। तो हम जब कितना, जब कितना वेवलेंथ यूज कर रहे थे? 800 नैनोमीटर यूज कर रहे थे, मतलब एच सी बाई लैम्डा, ठीक है, प्लस यहां पर कितना सर? माइनस फाइव यहां पे। चलो भाई बहुत बढ़िया, ओके। जब उसके बाद हमने इसको बढ़ा के कितना कर दिया? टू के कर दिया, तो ये कितना हो गया? H C by lambda dash minus five. अरे क्लियर, अरे क्लियर है, बोलो बात समझ आ रही है कि नहीं? यस या नो में जवाब देंगे, यस या नो में जवाब देंगे। जब हमने डबल कर दिया तो पूछा गया है, जब डबल कर दिया गया भैया तो कितना हमने वेवलेंथ रखा? 500 nanometre is used. The work function of the metal is, इस मेटल का वर्क फंक्शन क्या होगा? हम कह रहे हैं ऊपर वाले में 2 से मल्टीप्लाई कर दो, तो जब टू से मल्टीप्लाई करोगे और दो में से एक को घटा दोगे तो देखो इसको क्या लिखोगे, टू के equals to two H C by lambda, two K इस वाली इक्वेशन को रेशनलाइज कर दे रहे हैं, मतलब दो से मल्टीप्लाई कर दे रहे हैं, माइनस टू फाइव, इसको हमने नाम दे दिया इक्वेशन ए, और यहां क्या लिख दिया sir, two K equals to H C by lambda dash minus five, इसका नाम दे दिया इक्वेशन बी। अब ए और बी दोनों को कंपेयर कर दिया, बोलो ए और बी दोनों को कंपेयर कर दिया। मास्टर साहब ए और बी को कंपेयर करेंगे तो क्या मिलेगा, क्या मिलेगा sir, two H C by lambda, two H C by lambda minus two phi, ये किसके बराबर हो जाएगा, ये बराबर हो जाएगा H C by lambda dash minus phi. अरे क्लैरिटी है, अरे क्लैरिटी है, ये वाला इधर चला जाएगा, देखो two H C by lambda minus ये कितना sir, H C by lambda dash, और ये कितना हो जाएगा सर फाइव। अब ध्यान से सोचो, अब ध्यान से सोचो, एच सी को बाहर कर लो, 12400 लिख लो, तुमको लैम्डा भी पता है, तुमको लैम्डा डैश भी पता है, क्या तुम फाई नहीं निकाल सकते हो, क्या तुम फाई नहीं निकाल सकते हो? बोलो भैया, बोलो भैया, कर सकते हैं कि नहीं कर सकते हैं? खाली फॉर्मूले में वैल्यू रखना है और आंसर आ जाएगा, आंसर आ जाएगा। यहां से अगर आप इसको फर्दर सॉल्व करिएगा तो देखिए फाई इक्वल्स टू क्या लिखेंगे सर, सर टू को यहां से एच सी को बाहर कर लें या ऐसे लिख लें 12400, लैम्डा नैनोमीटर में दे रखा है तो 1240 upon two in lambda minus minus one upon lambda dash electron volt. अरे क्लियर, लैम्डा की जगह यहां क्या लिखेंगे सर, लैम्डा की जगह 800 लिखेंगे, यहां 500 लिखेंगे, सॉल्व कर लेंगे, आपके पास आंसर आ जाएगा। दैट्स इट, और कुछ नहीं करना है, और कुछ नहीं करना है। बात समझ रहे हो क्या आंसर आ रहा है, सी आंसर आ रहा है। चलो भैया बहुत बढ़िया, निकाल लीजिएगा, गणित लगा लीजिएगा, जो आंसर आएगा वो लिख लीजिएगा। सारे सवालों का कॉन्सेप्ट हम बता देंगे और बस खाली वैल्यू रख के कैलकुलेट करना आपके लिए छोड़ेंगे, और जहां कैलकुलेशन जरूरी लगेगा वो सारी कैलकुलेशन भी हम अपने एंड पे कर देंगे। अरे ठीक है मित्र, चलें आगे बढ़ा जाए। अरे बोलो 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 भैया, बोलो भैया आगे बढ़ा जाए क्या, आगे बढ़ा जाए क्या? Yes sir, very nice explanation, thank you Sahil भैया, बहुत बढ़िया, धन्यवाद, आपने हमारी तारीफ की। ठीक है सर, आप उल्टा पेन से क्यों लिख रहे हो? आगे वाले में प्लास्टिक लगा है, पीछे वाले में रबड़ लगा है, प्लास्टिक से लिखते तो ऐसे हो जाता है, अजीब सा हो जाता है। ठीक है, इसी वजह से हम उल्टे पेन से लिखते हैं। चलो आ जाओ, उसको भेज दीजिए। चलो भैया आ जाओ, भाई वाला सवाल देख लेते हैं। ये सवाल बढ़िया कह रहा है, two streams of photon possessing energies equal to 5 and 10 times the work function of metal are incident on the metal surface successively. The ratio of the maximum velocities of the photoelectron emitted in the two cases respectively will be. अरे जरा इसका आंसर निकालो तो, एक ही फॉर्मूला है kinetic energy sir one upon two M V square, किसके बराबर sir? Sir energy of photon minus work function.
तो कंडीशन वन में जब लिखिएगा, कंडीशन वन में जब लिखिएगा तो क्या लिखिएगा? Two streams of photon possessing energy equal to five and ten times the work function of metal are incident on the metal surface successively. The ratio of the maximum velocities of the photo electron emitted, जो फोटो इलेक्ट्रॉन निकल रहे हैं उनका, उनका वेलोसिटी का रेशियो बताना है। तो one upon two M one V one square, energy of photon कितना है sir? Equal to five and ten times, मतलब फाइव माइनस फाइव, सर इसको हम फोर पाई लिखेंगे। Condition two, condition two, one upon two M V two square, ten minus five that is equal to nine five लिखा जाएगा, नाइन फाइव लिखा जाएगा, नाइन फाइव लिखा जाएगा। फाइव से अब इसको डिवाइड कर दीजिए, फाइव से फाइव कट जाएगा, इससे ये कट जाएगा, तो V one upon V two equals to two by three हो जाएगा, टू बाई थ्री हो जाएगा, तो सी हमारा आंसर हो जाएगा। क्या बात है, क्या बात है, आप लोग खुद ता-, तारीफ डिजर्व करते हैं, अपनी तारीफ जरूर करवा लीजिए, ठीक है। हाँ बहुत बढ़िया। अगला सवाल, अगला सवाल, अगला सवाल, ये सवाल देखे कौन करता है, ये सवाल देखे कौन करता है, शुरू हो जाओ जरा। तो ये सवाल देखें कौन करता है। घड़ी के समय से एक मिनट का समय है, एक मिनट का समय है, शुरू हो जाइए। देखें कमेंट बॉक्स में कौन आंसर बताता है इसका। कह रहा है the kinetic energy of emitted electron is E when the light incident on the metal has wavelength x. To double the kinetic energy the incident light must have wavelength. अगर काइनेटिक एनर्जी को दोगुना करना है तो इंसिडेंट लाइट का वेवलेंथ कितना होना चाहिए? भाई तुक्का नहीं मारेंगे, पेन चला के सॉल्व करेंगे और सॉल्व करके आंसर बताएंगे जल्दी से। हाँ, हम्म। ओ, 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 चलो भैया जल्दी जल्दी शुरू हो जाओ। अड़तीस सेकंड हो चुका है, उनतालीस, चालीस, अब तक तो लग जाना चाहिए था, अब तक तो लग जाना चाहिए था। सर सी आंसर आ रहा है क्या? ओह ओह, चलो हम भी सॉल्व करते हैं, आ जाओ, समय हो गया, पर्याप्त समय इतना बहुत है। The kinetic energy of emitted electron is E when the light incident on the metal has wavelength x. To double the kinetic, to double the kinetic energy, the incident light must have wavelength. अरे ये वेवलेंथ लैम्डा है, ये वेवलेंथ लैम्डा है, ठीक है। The kinetic energy of emitted electron is E when the light incident on the metal has wavelength, has wavelength lambda. तो हम कह रहे हैं काइनेटिक एनर्जी E है, तो भैया H C by lambda minus phi. Kinetic energy को डबल कर दिए, टू ई कर दिए, तो ये कितना हो गया सर? ये हो गया H C by lambda dash, that is minus phi. अब हमको फाई को एलिमिनेट करना है, अब हमको फाई को एलिमिनेट करना है। ये इक्वेशन ए है, ये इक्वेशन बी है। हम कह रहे हैं बी में से ए को घटा दो, लो भैया बी में से ए को घटा दो, टू ई में से ई जाएगा, ई हो जाएगा, ये कितना हो जाएगा एच सी, कॉमन हो जाएगा सर, एच सी कॉमन हो जाएगा, इसमें से इसको घटा देंगे, घट जाएगा सर, ये one by lambda dash minus one by lambda हो जाएगा। अरे बोलो बात समझ आ रही है क्या? अरे बात समझ आ रही है क्या? सॉल्व किया है, बी आंसर आ रहा है, क्या बात है यार, बहुत बढ़िया, वेरी गुड यार, एकदम जबरदस्त लोग हो यार तुम लोग। यहां से लैम्डा डैश निकाल दो, E equals to ई बाई एच सी, ले भाई ई बाई एच सी, ठीक है, plus one by lambda, E by H C plus one by lambda equals to one upon one upon lambda dash. ओ भैया, ओ भैया, तो one upon lambda dash equals to कितना हो जाएगा? वन अपॉन लैम्डा डैश किसके बराबर हो जाएगा सर? लैम्डा ई, यहां देखो एलसीएम ले लिया, lambda E plus H C divided by कितना, divided by H C lambda, divided by H C lambda. तो लैम्डा डैश की वैल्यू कितनी, H C lambda upon lambda E plus H C. अरे क्लियर है क्या? H C lambda E lambda plus H C B जो है ये सही आंसर हो गया। 2023, देख रहे, देख रहे, 4 नंबर यूं बताओ, सवाल में कोई भी नया कॉन्सेप्ट यूज किया, कुछ भी ऐसी चीज करी जो, जो तुमको मैंने कॉन्सेप्ट में नहीं बता रखा था? बस इक्वेशन सॉल्व करना है यार, इक्वेशन सॉल्व करना है, बस ऐसे ही पढ़ते रहना है, कंसिस्टेंटली आंसर करते रहना है, मजा आ जाएगा, सब कुछ भेजे में सेट हो जाएगा और शाम तक बच्चा 20 नंबर तैयार करके घर जाएगा। अरे बोलो बात समझ आ रही है क्या? अरे बोल भाई बात समझ आ रही है क्या? अगर समझ आ रही है तो चल एक और सवाल लगा देते हैं यार, एक और सवाल लगा देते हैं यार। ये सवाल क्या है, ये सवाल क्या है, ये सवाल क्या है? निश-, निष्मा रेड्डी कह रही sir when you will do current electricity, very soon बेटा, वेरी सून। माइनस में गलती है, हाँ ऐसे गलती हो जाता है, जान लो, जान लो, थोड़ा ध्यान देना, थोड़ा ध्यान देना, थोड़ा ध्यान देना, प्लस माइनस की गलती से पूरा 4 नंबर चला जाएगा, ठीक है। ये देखो 30 जनवरी सेकंड शिफ्ट 2023 का सवाल। The light of two different frequencies whose photons have energy 3.8 electron volt and 1.4 electron volt respectively illuminates a metallic surface जिसका work function है 0.6 electron volt successively. The ratio of maximum speed of emitted electron for the two frequencies respectively will be, जो एमिटेड इलेक्ट्रॉन निकलेगा उसकी काइनेटिक एनर्जी का नहीं स्पीड का रेशियो बताना है। यस सर, चलो पहला कंडीशन 1/2 एम वी वन का स्क्वायर इक्वल्स टू, पहले कितने पे गिरा 3.8 माइनस 0.6, समझ आ रहा है सर। दूसरा 1/2 एम वी टू स्क्वायर, देखो कितने का फोटोन है सर 1.4 का, कितने का थ्रेशोल्ड है सर 0.6 का, मतलब क्या सर, मतलब V one square upon V two square equals to 3.6 minus 0.6 कितना होता है सर, कितना होता है, ये अपने पास हो जाता है 3, और ये हमारे पास कितना हो जाता है, ये हमारे पास हो जाता है 0.8। अरे बोलो क्लियर है क्या, अरे बोलो क्लियर है क्या? 1.6 मतलब 8 6 14, सही तो कर रहे हैं ना, 1.3.3.8 है यहाँ पे यार, अरे यार, अरे यार यही तो देखो 3.8 है, तो ये हमारे पास कितना हो जाएगा, ये हमारे पास कितना हो जाएगा 3.2 डिवाइडेड बाई 0.8, आठ चौको बत्तीस, अरे भैया फोर बाई वन मतलब V one by V two कितना हो गया सर टू बाई वन, तो सही आंसर क्या हो गया sir, 2 is the right answer, 2 is the right answer, yes B is the right answer. समझ आ रहा है क्या?
बोल भाई, बोल भाई, बोल भाई, समझ आ रहा है क्या? अगर समझ आ रहा है तो थोड़ा कमेंट बॉक्स, बहुत देर हो गया, भारत माता की जय नहीं हुआ। जहां बैठे हो वहीं से बोल के लिखना, बोल के लिखना, केवल लिखना नहीं है, बोलना है वहीं पे। जहां बैठे हो वहां बोलो भारत माता की जय। चलो शुरू हो जाओ, चलो शुरू हो जाओ। फोर इस टू वन नहीं होगा रे गधा, थोड़ा सोच समझ के आंसर किया कर। हाँ चलो आ जाओ। हो हो ओ, कितना सवाल कराओगे मास्टर साहब? एक और सवाल कराएंगे। यह सवाल देखो, बहुत बढ़िया, पूरा एकदम तगड़ा सा मिक्सचर है मैग्नेटिक फील्ड और मॉडर्न का। कह रहा है, कह रहा है, सवाल सुनना, a light beam of wavelength 500 nanometer is incident on a metal having work function 1.25 electron volt placed in a magnetic field intensity B. The electron emitted perpendicular to the magnetic field B with maximum kinetic energy are bent into circular arc of radius 30 centimeter. The value of B is, the value of B is, B की वैल्यू कितनी होगी? मैग्नेटिक फील्ड निकालना है। समझो, समझो हो क्या रहा है, हो क्या रहा है, फील करना कॉन्सेप्ट को कि ये मेटल सरफेस है और ये मैग्नेटिक फील्ड लगा हुआ है, ये मैग्नेटिक फील्ड लगा हुआ है, यस सर लगा हुआ है सर, लगा हुआ है सर, लगा हुआ है सर, मैग्नेटिक फील्ड लगा हुआ है। अब हो क्या रहा है, हो क्या रहा है कि जब यहां से फोटॉन्स के गिरने की वजह से इलेक्ट्रॉन निकल रहा है तो ये मैग्नेटिक फील्ड के परपेंडिकुलर निकल रहा है। देखो इलेक्ट्रॉन इधर जा रहा है, मैग्नेटिक फील्ड इनवर्ड है, चार्ज नेगेटिव है, तो फोर्स इधर आ जाएगा। मतलब ये ऐसे एक सर्कुलर लूप बना ले रहा है जिसका रेडियस कितना है, जिस सर्कल का रेडियस है अपने पास 20 सेंटीमीटर, यही तो है 30 सेंटीमीटर। रेडियस कितना भैया? रेडियस हमारे पास है 30 सेंटीमीटर। हमको यही मैग्नेटिक फील्ड निकालना है। A light beam of wavelength 500 nanometer is incident on a metal having work function 1.25 electron volt. तो काइनेटिक एनर्जी अगर निकालोगे तो क्या लिखोगे? 12400 या 1240 अपॉन 500 electron volt minus 1.25 electron volt. तो देखो काइनेटिक एनर्जी कितना आया, काइनेटिक एनर्जी कितना आया, काइनेटिक एनर्जी कितना आया। चलो भैया, हाँ एमबी बाई क्यूबी, बहुत बढ़िया, एमबी बाई क्यूबी, लेकिन एमबी बाई क्यूबी भी नहीं लगाएंगे, एमवी बाई क्यूबी भी लगाएंगे तो आपको वेलोसिटी वेलोसिटी निकालना पड़ेगा। हम कह रहे हैं एक और तरीका है, चलो इधर देखो, उसी फॉर्मूले को थोड़ा और बढ़िया बनाएंगे। यहां ध्यान से सुनो, 500 है, 1240 मतलब डिवाइडेड बाई 500 है, तो ये कितना हुआ, ये कितना हुआ, दो जीरो यहां शिफ्ट हो जाएगा, मतलब 12.40 डिवाइडेड बाई 5 electron volt minus 1.25 electron volt. 5 से काट देंगे, 5 दूना 10, दो बारह, पांच अट्ठे चालीस, अरे क्लियर है 2.8। ओ भाई साहब, और उसके बाद यहां से देखो पांच अट्ठे चालीस, फिर कितना बचा चालीस, two point eight five, two point eight five पचास में नहीं, पचवा अट्ठे चालीस ना भैया, फिर शून्य हो गया ना, हाँ तो पचवा अट्ठे चालीस, two point eight eight, yes कितना हो गया सर? 2.88 माइनस 1.25 इलेक्ट्रॉन वोल्ट। पांच बटे चालीस, पांच बटे चालीस, चार चौवालीस, पांच दूना दस, दो बारह। ठीक है भैया, इतना इलेक्ट्रॉन वोल्ट। सर 8 में से 5 जाएगा 3, 8 में से 2 जाएगा सर 6, 2 में से 1 जाएगा सर 1, 1.63 इलेक्ट्रॉन वोल्ट इतनी काइनेटिक एनर्जी से निकल रहा है। रेडियस का फॉर्मूला क्या होता है सर? रेडियस का फॉर्मूला मैग्नेटिक फील्ड में एमवी बाई क्यूबी हो जाता है। देख MODERN PHYSICS को कैसे मैग्नेटिज्म से रिलेट कर दिया, मैग्नेटिज्म के एक छोटे से फॉर्मूले से रिलेट कर दिया। ये है JEE mains, ये है JEE mains की खूबसूरती। ठीक है, हाँ सर बहुत बढ़िया। तो देखो ना आर इक्वल्स टू क्या है, एमवी बाई क्यूबी। अब सुनो, हम एमवी को लिख ले रहे हैं पी बाई क्यूबी, और पी को हम क्या लिख सकते हैं sir, under root of two M into kinetic energy divided by QB. लो भैया, टू मास ऑफ इलेक्ट्रॉन कितना होता है sir, mass of electron 9.1 into ten to the power minus thirty one. Kinetic energy कितना आया है, काइनेटिक एनर्जी कितना है, 1.63 इलेक्ट्रॉन वोल्ट। तो इसको जूल में कन्वर्ट करना पड़ेगा। 1.63 into 1.6 into ten to the power minus nineteen joule हो जाएगा। यही गड़बड़ हो जाता है यूनिट कन्वर्जन में। चार्ज की वैल्यू 1.6 into ten to the power minus nineteen हो जाएगा और मैग्नेटिक फील्ड बी हो जाएगा। रेडियस हमको 30 into ten to the power minus two दे रखा है। अब यहां से गणित लगाइए, बी कैलकुलेट करिए, खुश हो जाइए और घर चले जाइए। This is the calculation part. वो तो मैं यहां क्लास में नहीं करूंगा क्योंकि मैं इतना उम्मीद तो कर सकता हूं कि आप कैलकुलेशन खुद से कर ले जाएंगे। अगर कर ले जाएंगे तो बोलो भारत माता की जय। हाँ भैया 2.48 होगा सर, कहां कहां यहां 2.48 होगा? अच्छा पांच बटे चालीस, नहीं भैया यहां कितना, हाँ यार, हाँ यार, calculation calculation error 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 error. ये कितना है सर, ये हमारे पास 500 है, 1240 है। 5 से कटे नहीं यार, पांच बटे चालीस, पांच बटे चालीस, चार चौवालीस, पांच से कितना हो गया, पांच दूना दस, दो चौबीस, पांच चौक को बीस, चार चौबीस। हाँ यार वही तो, क्या यार, क्या यार, मास्टर ने गड़बड़ कर दिया। 2.48, ओहो ओहो ओहो, क्या बात है। यहां क्या हो जाएगा, 8 में से 5 जाएगा 3, 4 में से 2 जाएगा 2, और 2 में से 1 जाएगा 1, 1.23 इलेक्ट्रॉन वोल्ट। हाँ ठीक है, ठीक ठीक है भैया, ठीक है भैया, ठीक है भैया। जहां 1.63 लिखे हैं वहां क्या लिख देंगे, 1.23 लिख देंगे। ओह, अब ठीक है, अब ठीक है, गलत sir, yes sir, yes sir, yes sir, बहुत बढ़िया, very good, very good, very good. थोड़ा लाइक वाइक बढ़ा दो यार तुम लोग, 228 पे अटका हुआ है, 250 तो पहुंचा दो। हम्म, ऐसे कैलकुलेशन देखे रहना, कैलकुलेशन देखे रहना, बहुत ध्यान से देखे रहना, तभी लगेगा कि जाग के एकदम पढ़ रहे हो। 20 नंबर पहुंचाना है, 20 नंबर सॉलिड करना है, और फिर लास्ट में सेशन खत्म होते होते आह, सर घर कुछ कमाया है, कमाया है, अच्छा काम आया है, ओहो ओहो 15 मिनट बाद आऊंगा, अच्छा बेटा चलो पढ़ाई कर रहे हो, नौटंकी लगा हुआ है, जब मन हुआ है तब आए हैं, जब मन हुआ है तब जाए हैं। अरे यही हमारा फेवरेट सवाल है, हाई हमारा फेवरेट सवाल है। ये सवाल देखिए बहुत अच्छा क्वेश्चन है, बहुत बढ़िया से 2019 में फंसाया था इस सवाल में, अच्छे अच्छे लोग ये सवाल नहीं कर पाए थे। सवाल क्या था? The magnetic field associated with the light wave is given at the origin, given at the origin B equals to B naught sine, ये दे रखा है, और साइन ये दे रखा है। If this light falls on the silver plate having a work function 4.7 electron volt, what will be the maximum kinetic energy of the photo electron? What will be the maximum kinetic energy of the photo electron? समझ रहे हो? अरे समझ रहे हो? अरे समझ रहे हो क्या? ये बात समझ आ रही है क्या? अरे बात समझ आ रही है क्या? बहुत बढ़िया, बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है। नाइन्थ जनवरी सेकंड शिफ्ट 2019 फर्स्ट अटेम्प्ट में पूछा गया था। बहुत प्यारा क्वेश्चन। क्या है भैया? मैग्नेटिक फील्ड दे रखा है, तो हमको उससे परेशान नहीं होना है। हम अपना थोड़ा थोड़ा बेसिक पढ़ के आए हैं कि हम जानते हैं कि जब ये एक्सप्रेशन लिखा जाता है मैग्नेटिक फील्ड में तो ये ओमेगा टी होता है। अरे क्लियर है? ये भी क्या होता है सर? ओमेगा टी होता है। तो मतलब अगर हम इस इक्वेशन में ओमेगा वन देखें, दो फ्रीक्वेंसीज हैं, एक ओमेगा वन कितना है 3.14 into ten to the power seven into C, और ओमेगा टू कितना है? ओमेगा टू है sir 6.28 into ten to the power seven into C. अरे क्लियर है, दो ओमेगा है। आपसे क्या पूछा जा रहा है? What will be the maximum kinetic energy of photo electron? कौन से फोटो इलेक्ट्रॉन का काइनेटिक एनर्जी मैक्स से ज्यादा होगा पहले ये बताओ, इस वाली फ्रीक्वेंसी से गिरने वाले फोटॉन से या नीचे वाली फ्रीक्वेंसी से गिरने वाले फोटॉन से? बोलो भैया, बोलो बोलो। जिसका फ्रीक्वेंसी ज्यादा है मतलब उस फोटॉन की एनर्जी ज्यादा है, तो वो ज्यादा एनर्जी का इलेक्ट्रॉन एमिट करेगा। तो बोलो पहला वाला या दूसरा वाला? पहला वाला या दूसरा वाला? बोलो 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 भाई, फटाफट बोलेंगे। Love you sir, my name is Amay. अरे बहुत बढ़िया, वेरी गुड नेम है अमय यार। आई लव यू सर, आप बेस्ट हो, आप इतना अच्छा पढ़ाते हो, थैंक यू भाई। 10 साल से ऑफलाइन में यही कर रहा हूं यार, 10 साल हो गए, ठीक है। हम्म, चल भाई आजा। हाँ भैया, हाँ भैया, नीचे वाला ओमेगा टू ज्यादा है सर। ओमेगा टू फ्रीक्वेंसी कितना होगा? फ्रीक्वेंसी कितना होगा सर? हम ओमेगा में जानते हैं, ओमेगा का फॉर्मूला हम जानते हैं टू पाई एफ होता है। अच्छा 6.28 को देखो, 3.14 को पाई लिखा जाता है। अगर मैं इसको two pi into ten to the power seven into three into ten to the power eight लिख दूं तो मुझे नहीं लगता किसी को कोई समस्या होगा। 6.28 को 2 पाई लिख दिए, देखो 3.14 को पाई लिखा जाता है, तो दो चौको आठ, दो एक कम है दो, दो तीन छह, six point two eight two pi हो गया। तो एफ का वैल्यू कितना हो गया जरा बताओ तो, एफ का वैल्यू कितना हो गया जरा बताओ तो, three into आठ चार बारह, three into ten to the power twelve hertz, ये तुम्हारे पास गिरने वाले फोटॉन की, गिरने वाले फोटॉन की फ्रीक्वेंसी हो गई, गिरने वाले फोटॉन की फ्रीक्वेंसी हो गई। अब करना क्या है, अब काइनेटिक एनर्जी निकालना है। तो काइनेटिक एनर्जी कितना होगा, थ्रेशोल्ड कितना दे रखा है, 4.7 इलेक्ट्रॉन वोल्ट दे रखा है। मतलब अगर मैं एच एफ नॉट लिखूं, ध्यान से सुनना, एच एफ नॉट लिखूं तो यह किसमें है सर, जूल में। किसमें है सर, एच एफ लिखूं तो यह किसमें है सर, जूल में। माइनस 4.7 ये किसमें है सर, ये इलेक्ट्रॉन वोल्ट में। ध्यान देना, ये किसमें है सर, ये जूल में है। ये किसमें है सर, इलेक्ट्रॉन वोल्ट में है। जब तक दोनों इलेक्ट्रॉन वोल्ट में नहीं होगा हम आंसर नहीं निकाल पाएंगे। तो हम कह रहे हैं इलेक्ट्रॉन वोल्ट में कन्वर्ट करना है जूल को, तो कुछ मत करो, 6.67 into ten to the power 6.603 होता है वैसे, 6.6 into ten to the power minus thirty four. Frequency कितना है, 3 into ten to the power three into ten to the power twelve. अरे क्लियर है, पहले हम एच एफ को इलेक्ट्रॉन वोल्ट में निकाल ले रहे हैं भैया, एच एफ को हम किस में निकाल ले रहे हैं, इलेक्ट्रॉन वोल्ट में निकाल ले रहे हैं, डिवाइडेड बाय फ्रीक्वेंसी हमने लिख दिया three into ten to the power twelve. अरे क्लियर है, हाँ सर क्लियर है, सर क्लियर है, सर क्लियर है सर, बहुत बढ़िया। अब यहां पर हम क्या करेंगे, 1.6 into ten to the power minus nineteen electron volt लिख देंगे। अरे समझ आया क्या? यस सर। यहां कितना हो जाएगा, सोलह चौक को चौसठ, पैंसठ छाछठ, दो बचा शून्य हो गया, सोलह एक कम सोलह, ठीक है। तो एच एफ कितना हो गया सर, ये हो गया तीन एक कम तीन, तीन चौक को बारह into ten to the power twelve point three into ten to the power बारह और उन्नीस कितना होता है, बारह और उन्नीस कितना होता है, जल्दी बताओ तो सर, बारह और उन्नीस कितना होता है, जल्दी बताएंगे सर। बारह और उन्नीस, नौ दो ग्यारह और एक एक दो एक तीन इकतीस हो गया। ओ भाई साहब, एच एफ का वैल्यू आ गया हमारे पास इतना। कुछ गड़बड़ कर रहे हैं क्या? अरे हाँ यार, यहां क्या लिख दिया, यहां सेवन कैसे लिख दिया? तो आठ सात कितना होगा, आठ सात कितना होगा, पंद्रह होगा ना ये, आठ सात पंद्रह होगा ना ये, yes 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 yes, आठ सात पंद्रह होगा। अरे ये आठ और ये सात है, आठ सात पंद्रह होगा, तो ये हमारे पास पंद्रह होगा। अरे भैया, अरे भैया, अरे भैया, अरे भैया, एक जन कह रहे सर के कहां गया? अरे बेटा पहले हम एच एफ नॉट निकालेंगे, ऊपर एच एफ निकालेंगे, ऊपर वाली इक्वेशन में रख देंगे, हमारा काम बन जाएगा। बुझे कि नहीं, बुझे कि नहीं? तो कितना मिलेगा देखो, ये हमारे पास हो जाएगा तीन एक कम तीन, तीन चौको बारह, तीन एक कम तीन, तीन चौको बारह, तो अपने पास twelve point three into ten to the power उन्नीस और पंद्रह, नौ पांच चौदह, अरे भैया मतलब चौंतीस हो गया। ये कितना हो गया sir, ten to the power thirty four हो गया, और इधर ten to the power minus thirty four है। अरे क्लियर है, कट जाएगा सर, कट जाएगा सर, मतलब एच एफ की वैल्यू हमारे पास आ जाएगी 12.3 इलेक्ट्रॉन वोल्ट। अब 12.3 में से 4.7 घटा दो, आंसर आ जाएगा। तो भैया 12.3 में से 4.7 घटेगा तो काइनेटिक एनर्जी कितना मिलेगा? काइनेटिक एनर्जी सर 12.3 माइनस 12.3 माइनस कितना सर? 12.3 माइनस 4.7। अरे बूझे कि नहीं बूझे? 4.7 माइनस कर दो। लो भैया आ गया, आ गया भैया। 13 में से 7 जाएगा तो कितना बचेगा? 13 में से 7 जाएगा तो कितना बचेगा? 9 7 9 7 16। अरे क्या कह रहा हूं मैं, 13 में से 7 जाएगा तो 3 इधर और 4 इधर, 6 बचेगा, 7 6 13। और यहां पे क्या हो जाएगा? 11, 11 में से 4 जाएगा तो कितना बचेगा? 7 4 11, 7.6 इलेक्ट्रॉन वोल्ट। अरे क्लियर है क्या? अरे क्लियर है क्या? कोई है क्या 7.6 या 7.72 इलेक्ट्रॉन वोल्ट? यही वाला आंसर हो जाएगा, यही वाला आंसर हो जाएगा। सर टी वन सेकंड लिए हैं क्या? कहां टी आएगा भैया? टी वन सेकंड लिए हैं क्या? टी कहां? अरे भाई, अरे भाई, अरे भाई, अरे भाई, मेरे प्यारे मित्र, मेरे प्यारे साथी, B equals to B naught sine omega T होता है। ओमेगा हम लिखे हैं, टी तो अपनी जगह है, ओमेगा की वैल्यू है 3.14 into ten to the power seven into T. अरे समझे कि नहीं? अरे समझे कि नहीं? के ई कहां गया? के ई यही है भैया। ये काइनेटिक एनर्जी का जो एक्सप्रेशन था, इसमें हम एच एफ जो जूल में दिया था, पहले उसको इलेक्ट्रॉन वोल्ट में निकाले हैं और यही वैल्यू उठा के ऊपर वाली इक्वेशन में रख दिए हैं, खटाक से हमारा आंसर आ गया है। बोलिए ज्योतिरादित्य, बात समझ आ रही है? समझ आ रही है तो बोलिएगा भैया भारत माता की जय। Sir UP board Hindi medium कब पढ़ाएंगे? भाई हमको नहीं आता है, बहुत दुख है मुझे इस बात का। ठीक है, ओके भाई, रफ एंड टफ गेमिंग, कोई बात नहीं ब्रो, कोई बात नहीं। आहा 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 आहा, चल भाई बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, आ जाओ आ जाओ भैया, आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ, स्टोरी में आगे बढ़ते हैं, स्टोरी में आगे बढ़ते हैं। ये वाले को डिलीट कर देते हैं, काहे बिना मतलब जगह खा रहा है। हाँ भैया, अब हम आगे बढ़ते हैं अपने आइंस्टाइन के बहुत तगड़े से एक्सपेरिमेंट पे, जिसका नाम था फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट। चलो समझो, फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट को समझना क्या होता है। फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट समझना, फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट की शुरुआत होती है, एक ऐसे ट्यूब टाइप चैम्बर होता है, इसमें एक ऐसे पाइप निकली होती है, इसके ऊपर इंसिडेंट लाइट लगी होती है, ये अपने पास मेटल प्लेट्स होती है, ठीक है, ये अपने पास मेटल प्लेट्स होती है। यहां पर एक वी वोल्ट की बैटरी लगी, एक वोल्ट मीटर लगा, एक एम मीटर लगा। अब हुआ क्या, अब हुआ क्या, हमने वही जो फोटो इलेक्ट्रिक एमिशन पढ़ा है ना, उसी फोटो इलेक्ट्रिक एमिशन की एक experimental explanation photo electric effect है। ये फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट क्या कहता है, मेरी बात बहुत ध्यान से सुनने और समझने की कोशिश करिएगा, बढ़िया से इसको दिमाग में सेट करने की कोशिश करिएगा। मैं निगम विभू कह रहे हैं सर आपकी स्पीड, एनर्जी, अरे क्लियर है सर, आपके पढ़ने पढ़ाने में मजा आता है। अच्छा भाई बहुत बढ़िया, thank you यार, thank you भाई। गर्मी लग रहा है यार, गर्मी लग रहा है भाई, टी शर्ट निकाल दे क्या? चलो इसको ऐसे खोल देते हैं थोड़ा सा, अभी ठीक लगेगा थोड़ा। Just like wow, looking like wow. क्या कौन सा था यार, क्या यार क्या था वो, ज, कौन सा वाव, कौन सा वाव था पता नहीं यार, मैं भूल ही जाता हूं। जस्ट लुकिंग लाइक वाव, चलो भाई आ जाओ, कोई भी हो वाओ, अपन जाए वाओ वाओ गया तेल लेने, अपन अपना काम है मस्त कॉन्सेप्ट पढ़ना, तो मेरा काम है पढ़ाना, तुम्हारा काम है दिल आग बरसाना और लाइक्स बढ़ाना। ये लाइक्स 236 पे अटका है, ये ये जल्दी 250 करो यार, तुम लोग क्या पढ़ रहे हो यार, सिक्स पैक दिखा दीजिए, मैं पागल हो क्या, मोटा आदमी हूं मैं, मोटा आदमी हूं मैं, देखो पैक वैक नहीं है, फिट फाट आदमी हूं, so beautiful so elegant, just looking like wow. Okay भाई ओके, चलो देखो देखो अच्छा, यहां तक कहानी सीखते हैं और समझाते हैं तुमको कहानी, और स्टोरी में बताते हैं कि स्टोरी में क्या ट्विस्ट है इस स्टोरी में, समझो। यहां पर हमने एक बल्ब लिया, हमने यहां पर एक बल्ब लिया, जिस बल्ब का जो एनर्जी था, इस बल्ब से निकलने वाले फोटॉन का एनर्जी जो था वो इस कैथोड की जो मेटल प्लेट है इसका जो वर्क फंक्शन है उससे ज्यादा था। तो हुआ क्या कि जब हमने यहां पर फोटॉन्स गिराए, ठीक है, अभी हमने यहां पे बैटरी को नहीं लगा रखा है, यहां पर हमारा बैटरी कुछ नहीं कनेक्टेड है। जब हमने यहां पर फोटॉन्स गिराया तो यहां से इलेक्ट्रॉन्स निकले और इलेक्ट्रॉन्स ऐसे मेटल सरफेस के बाहर इकट्ठा हो गए, जिसको हमने कहा स्पेस चार्ज, और नाम दिया इसको इलेक्ट्रॉन क्लाउड। क्या नाम दिया भैया? इसका नाम दिया हम लोगों ने इलेक्ट्रॉन क्लाउड। ये कौन सी प्लेट है सर? ये कैथोड प्लेट है। ये दूसरी कौन सी प्लेट है मास्टर साहब? ये एनोड प्लेट है। फिर उसके बाद हमने सोचा, हमने सोचा कि अगर इन इलेक्ट्रॉन्स को एक डायरेक्शन दे दी जाए तो वो एक जगह से दूसरी जगह जाएंगे, मतलब ये करंट दौड़ाएंगे, मतलब एम मीटर और वोल्ट मीटर के अंदर कुछ ना कुछ रीडिंग आनी चाहिए। तो आइंस्टाइन ने क्या किया, आइंस्टाइन ने कहा इसके पॉजिटिव को एनोड से कनेक्ट कर दो और नेगेटिव को कैथोड से कनेक्ट कर दो, बीच में एक स्विच लगा दो और इस स्विच को क्लोज कर दो। स्विच को क्लोज किया गया, यहां पर पॉजिटिव टर्मिनल बना, यहां पर नेगेटिव टर्मिनल बना और इलेक्ट्रिक फील्ड आ गई। ऐसे देखना देखना भैया, ऐसे इसके अंदर इलेक्ट्रिक फील्ड सेट हो गई। और हम सब जानते हैं कि इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रिक फील्ड के ऑपोजिट डायरेक्शन में भागता है। तो यहां से जो इलेक्ट्रॉन इकट्ठा हुआ था, इससे एमिट होने के बाद वो इलेक्ट्रॉन धीरे धीरे एनोड की तरफ भागने लगा। हम वोल्टेज बढ़ाने लगे, ये इलेक्ट्रॉन से यहां से एमिट होकर एनोड की तरफ भागने लगे, भागने लगे, भागने लगे। अरे क्लियर है, अरे क्लियर है, हुआ क्या? हम वोल्टेज बढ़ाते गए, ये इलेक्ट्रॉन्स यहां से निकल निकल कर भागते गए, करंट जो थी इस एमीटर के अंदर वो बढ़ने लगी, बढ़ने लगी, बढ़ने लगी। एक समय ऐसा आया, एक समय ऐसा आया कि उसके बाद ये करंट कांस्टेंट हो गई। फिर हम वोल्टेज बढ़ाए जा रहे हैं, बढ़ाए जा रहे हैं, बढ़ाए जा रहे हैं, करंट पे कोनो फर्क नहीं पड़ रहा है। अरे बात समझ आ रही है? तो हमने कहा, हमने एक एनालिसिस निकाली, हमने कहा कि भैया, भैया क्या कहा हमने, बहुत कम शब्दों में, बहुत सूक्ष्म शब्दों में, मैं आपको कम से कम समय में पूरा कंटेंट बता रहा हूं ताकि आपके सारे के सारे सवाल निकल जाएं और आपको सारा का सारा ग्राफ क्रिस्टल क्लियर हो जाए। जब हम यहां पर बल्ब ऑन कर दिए थे, हम क्या कर रहे थे, हमने वोल्टेज बढ़ाना शुरू किया तो इलेक्ट्रिक फील्ड बढ़ना शुरू हुआ, तो इलेक्ट्रॉन्स जो थे, इलेक्ट्रॉन्स जो थे ये एसेलरेट होकर भागने लगे। ये इलेक्ट्रॉन्स को एसेलरेशन मिला, इलेक्ट्रॉन्स का जो एसेलरेशन है, इलेक्ट्रॉन क्लाउड जो था जिसको हम स्पेस चार्ज कहते हैं, ये क्या हुआ, इलेक्ट्रॉन क्लाउड के साथ क्या हुआ, गेट्स एसेलरेटेड, गेट्स एसेलरेटेड। किधर एसेलरेट हो गए भैया, gets accelerated towards, towards anode. अरे क्लियर है, टुवर्ड्स एनोड। तो उससे क्या हो गया, और इनका जो एसेलरेशन है वो बढ़ने लगा, तो जो करंट थी एमीटर के अंदर वो भी बढ़ने लगी। लेकिन, लेकिन आफ्टर अ फिक्स वोल्टेज, यहां तक कहानी ठीक था, बट इसके बाद स्टोरी क्या हुआ, but after a fixed voltage, after a fixed voltage, ठीक है, क्या हुआ भैया, इसको हम कह लेते हैं वीपी कह लेते हैं या वीएस कह लेते हैं, सैचुरेशन वोल्टेज। वो जो हमारा फिक्स वोल्टेज है ये हमारा सैचुरेशन वोल्टेज है, उसको सैचुरेशन वोल्टेज का नाम कहा जाता है। आफ्टर अ फिक्स्ड वीएस क्या हो गया, करंट जो हो गई वो कांस्टेंट हो गई। कैसे सर, कैसे सर, यहां से गिरने वाला जो बल्ब था, सोचो यहां से जो बल्ब लगा था, इस बल्ब से निकलने वाली जो लाइट थी उसकी औकात यहां से हजार इलेक्ट्रॉन्स निकालने की थी। मेरी बात ध्यान से सुनना, यहां से कितने इलेक्ट्रॉन्स निकालने की थी सर, हजार इलेक्ट्रॉन्स निकालने की थी। ये सारे के सारे हजार इलेक्ट्रॉन्स निकले और क्लाउड के फॉर्म में यहां इकट्ठा हो गए। एक आध इलेक्ट्रॉन जिनके पास ज्यादा काइनेटिक एनर्जी थी वो इस एनोड तक पहुंच पाए। अब यहां हजार इलेक्ट्रॉन्स इकट्ठा थे, हमने यहां पे वी वोल्ट की बैटरी लगाई, एक इलेक्ट्रिक फील्ड आया, जैसे इलेक्ट्रिक फील्ड आया सारे इलेक्ट्रॉन्स किधर भागना शुरू हुए, एनोड की तरफ। जैसे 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 वोल्टेज बढ़ाते गए इन इलेक्ट्रॉन्स का एक्सेलरेशन बढ़ता गया और ये एनोड की तरफ भागते गए। अरे क्लियर है, एनोड की तरफ भागते गए, सोचते रहना अगर एनोड की तरफ भागते गए तो करंट बढ़ने लगा, बढ़ने लगा, बढ़ने लगा, एक भागा, दो भागा, तीन भागा, दस भागा, सौ भागा, हजार इलेक्ट्रॉन बाहर निकले थे, सारे भाग गए, सारे के सारे इलेक्ट्रॉन्स यहां से भाग गए। अब यहां से हजार इलेक्ट्रॉन निकल रहा है, यहां हजार इलेक्ट्रॉन पहुंच रहा है, यहां से हजार निकल रहा है, यहां से हजार पहुंच रहा है। अगर हजार निकल के हजार पहुंच रहा है तो आपकी करंट कांस्टेंट हो जाएगी। उसके बाद आप वोल्टेज बढ़ाते रहिए, बढ़ाते रहिए, सैचुरेशन करंट पर कोई भी फर्क नहीं पड़ने वाला है। अगर बोलो बात समझ आई तो भैया बोलेंगे क्या भारत माता की जय। बोलिए सेशन के लास्ट में बेटा जी, सेशन के लास्ट में, इस सेशन के साथ मैं अपने टेलीग्राम ग्रुप पर, टेलीग्राम ग्रुप पर क्या है टेलीग्राम ग्रुप भैया, देखो modern physics का मैं आपको क्वेश्चन दे दूंगा, physics by, physics by B N R, Sankalp Bharat, इस पर आ जाइएगा, हम आपको, हम आपको modern physics का नोट्स दे देंगे, modern physics की सारी नोट्स आपको प्रोवाइड करा देंगे, modern physics का सारा क्वेश्चन आपको प्रोवाइड करा देंगे, सारे क्वेश्चंस आप यहां से उठाकर सॉल्व कर लीजिएगा। संकल्प भारत jee वाले चैनल पर भी आपको मिल जाएगा, कल मॉर्निंग तक आपके हाथ में पहुंच जाएगा लगभग लगभग 200 क्वेश्चंस का पूरा सेट, ठीक है। और आपको और जितना कंटेंट का रिक्वायरमेंट होगा, कुछ पीडीएफ वीडीएफ चाहिए होगा, वो सारे पीडीएफ आपको यहां पर जैसे जैसे मेंस का एग्जाम करीब आएगा वो मिलते रहेंगे, तो इसको देख लीजिएगा और ज्वाइन कर लीजिएगा।
ठीक है भैया, चलो भैया, ओके भैया, ओके भैया, ओके भैया, ओके भैया, ओके भैया, चले आगे बढ़े। यस सर, चलो सर, चलो सर, बहुत बढ़िया। यहां तक कहानी क्रिस्टल क्लियर हो रही है, यहां तक कहानी क्रिस्टल क्लियर हो रही है। तो हमने कहा एक काम करो, इसको ग्राफ में प्लॉट करो। किसके ग्राफ में? Photo current, photo current versus, photo current versus intensity. अरे क्लियर, फोटो करंट वर्सेस, समझो, photo current versus voltage, photo current versus voltage. ये रहा आपके पास फोटो करंट और ये रहा आपके पास वोल्टेज। ध्यान से सुनिएगा, फोटो करंट वर्सेस वोल्टेज, सुनना बहुत अच्छे से सुनना। फोटो करंट वर्सेस वोल्टेज का जब हमने ग्राफ ड्रॉ किया तो हमको एक वोल्टेज मिला वीपीएच, ठीक है, या इसको कह लो वीएस, सैचुरेशन वोल्टेज। ये वो वोल्टेज था जिसके बाद जो हमारी करंट थी ना वो कांस्टेंट हो गई। क्यों कांस्टेंट हो गई? क्योंकि जितने इलेक्ट्रॉन्स यहां से ये बल्ब निकाल पा रहा था वो सारे के सारे पार्टिसिपेट कर गए। अब भैया अब हम वोल्टेज बढ़ाए जा रहे हैं, बढ़ाए जा रहे हैं, इस करंट पे कोई फर्क नहीं पड़ रहा। हम वोल्ट मीटर से, इस वोल्टेज वोल्ट मीटर से बैटरी का वोल्टेज बढ़ा रहे हैं, वोल्ट मीटर पे मेजर कर रहे हैं, देख रहे हैं बैटरी का वोल्टेज बढ़ता जा रहा है, बढ़ता जा रहा है, बढ़ता जा रहा है, इसके अंदर जो करंट आ रही है वो कांस्टेंट है, उस पर कोई फर्क नहीं पड़ रहा। तो हमने सोचा एक काम करते हैं, अब चलो वोल्टेज घटाना शुरू करते हैं। वोल्टेज फिर जहां तक हमने बढ़ा दिया था उस वोल्टेज को जब हमने घटाना शुरू किया, घटाना शुरू किया, वीएस तक करंट में कोई फर्क नहीं पड़ा। लेकिन जब वीएस के बाद, सुनना, जब वीएस के बाद घटाना स्टार्ट किया ना तो बहुत तगड़ी सी ट्रेजेडी हुई, बहुत प्यारी सी ट्रेजेडी हुई जिसने सबके कान खड़े कर दिए। एक समय ऐसा आया कि हमारा जो करंट था, ध्यान से सुनो, हमारा जो वीएस था, ये फोटो करंट है, याद रखना, आई जो है ये कौन सी करंट है, ये फोटो करंट है सर, फोटो करंट है सर। अरे सर बहुत बढ़िया। एक समय ऐसा था कि हमारा वीएस जीरो हो गया, ओहो वीएस जीरो हो गया। वीएस जीरो होने के बाद भी ये एमीटर करंट मेजर कर रहा था, मतलब यहां जो इलेक्ट्रिक फील्ड थी अब वो नहीं रही, फिर भी यहां से निकलने वाला इलेक्ट्रॉन एनोड तक एकदम जा रहा है, ऐसे भना बन जा रहा है, जा रहा है, जा रहा है। कम हो गए, कम हो गई करंट लेकिन शून्य नहीं हुई। याद रखिएगा, कम हो गई करंट, शून्य नहीं हुई। क्यों? क्योंकि जब हमने इस इलेक्ट्रिक फील्ड को शून्य किया तो ये निकलने वाले जो इलेक्ट्रॉन्स थे, फोटो इलेक्ट्रॉन्स थे, इनको भाई इस इलेक्ट्रिक फील्ड की वजह से इनको डायरेक्शन मिल गया था, इनका मास था, इनको इनर्शिया मिल गया था, और वो यहां से निकलने के बाद इस इलेक्ट्रिक फील्ड के एब्सेंस में भी इधर ही भाग रहे थे। अरे बात समझ आ रही है? तो एक समय ऐसा आया कि वोल्टेज हमारा शून्य हो गया, फिर भी हमारी करंट यहां पर बनी रही। तो हमने सोचा कि अगर इसको रोकना है तो क्या करना पड़ेगा। तो रोकने के लिए क्या करना पड़ेगा सर? रोकने के लिए आपको ये जो पोलैरिटी दिख रही है ना, इसको पलटी मरवा देना पड़ेगा। जब इस पोलैरिटी को आप पलट देंगे, ये वाला प्लेट पॉजिटिव हो जाएगा और ये वाला प्लेट, देखो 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 देखो, ये वाला प्लेट पॉजिटिव हो जाएगा और ये वाला प्लेट नेगेटिव हो जाएगा। मतलब बैटरी अब आपने ऐसे कर दी तो इलेक्ट्रिक फील्ड अब इधर सेट हो जाएगी, तो इन इलेक्ट्रॉन्स के ऊपर इधर पोटेंशियल एनर्जी आने लग जाएगी। मतलब ये इलेक्ट्रिक फील्ड इन इलेक्ट्रॉन्स के ऊपर इधर फोर्स लगाएगी। अरे क्लियर है? अरे क्लियर है। हमने वोल्टेज बढ़ाना शुरू किया, अब देखो इस इलेक्ट्रॉन के ऊपर, इस इलेक्ट्रॉन के ऊपर इधर ये निकल निकल रहा था तो इधर काइनेटिक एनर्जी थी के, और इस इलेक्ट्रिक फील्ड की वजह से इधर इसको पोटेंशियल एनर्जी मिल रही थी। याद रखना, ये पोटेंशियल एनर्जी क्या चाह रही है, ये काइनेटिक एनर्जी क्या चाह रही है, तुम एनोड की तरफ भागो, और ये पोटेंशियल एनर्जी क्या चाह रही है कि तुम यहीं रुक जाओ, तुम यहां से बाहर मत निकलो। अगर यहां से निकलने वाले इलेक्ट्रॉन्स की एनर्जी मान लो दो इलेक्ट्रॉन वोल्ट है और मैं इस पूरे प्रोसेस को रोकना चाहता हूं, तो मुझे यहां पर कितना वोल्ट लगाना पड़ेगा सर? दो वोल्ट लगाना पड़ेगा। दो वोल्ट लगाएंगे तो इलेक्ट्रॉन को कितना पोटेंशियल एनर्जी मिलेगा सर? माइनस दो इलेक्ट्रॉन वोल्ट का। काइनेटिक एनर्जी कितना था सर? दो इलेक्ट्रॉन वोल्ट। पोटेंशियल एनर्जी कितना मिला? माइनस दो इलेक्ट्रॉन वोल्ट। टोटल एनर्जी कितना हो गया मास्टर साहब? टोटल एनर्जी शून्य हो गया। रिया कुमारी कह रही है सर क्लास कब तक चलेगा सर? क्रैश कोर्स का भी क्लास करना था, वैसे तो आप जितना देर क्लास लेंगे उतनी देर हम रहेंगे सर, तो अभी रहिए, क्रैश कोर्स बहुत पढ़ने को मिलेगा भाई, क्रैश कोर्स की चिंता मत करो, क्रैश कोर्स रिकॉर्डेड देख लेना, लेकिन ये यूट्यूब का सेशन रिकॉर्डेड नहीं देख पाओगे, ठीक है रिया? चल बेटा आ जाओ। देखो भाई देखो, समझना, बहुत अच्छे से फील करने की कोशिश करना, अगर फील आ जाए तो बोलना भारत माता की जय। यहां से निकलने वाले जो फोटो इलेक्ट्रॉन्स थे, जो स्पेस क्लाउड यहां इकट्ठा हुआ था, जब हमने इन बैटरी को ऐसे पॉजिटिव और नेगेटिव दिया था तो ये इलेक्ट्रॉन्स इधर भागे थे। जब सारे इलेक्ट्रॉन्स करंट में पार्टिसिपेट कर गए थे, इस करंट फ्लो में पार्टिसिपेट कर गए थे, तो एनोड के अंदर करंट कांस्टेंट हो गया। उसके बाद हमने क्या किया, हमने कहा उल्टा करो, उल्टा करो, उल्टा करो, वोल्टेज को घटाना शुरू किया, सैचुरेशन वोल्टेज तक करंट में कोई फर्क नहीं पड़ा। लेकिन जैसे ही सैचुरेशन वोल्टेज से नीचे आए, जैसे ही सैचुरेशन वोल्ट से नीचे आए, करंट घटना शुरू हुई, घटना शुरू हुई। एक समय ऐसा आया कि हमारा सैचुरेशन वोल्टेज, हमारा सैचुरेशन वोल्टेज शून्य हो गया, मतलब हमारा अप्लाइड वोल्टेज शून्य हो गया। जब अप्लाइड वोल्टेज शून्य हो गया तब भी आपको कोई ना कोई फोटो करंट मिल रहा था, क्योंकि यहां जो इलेक्ट्रॉन्स निकल रहे थे इनके पास इतनी काइनेटिक एनर्जी थी और इनर्शिया था कि वो इस वाली प्लेट तक पहुंच जा रहे थे। तो भैया ये कितनी काइनेटिक एनर्जी से निकल रहे थे sir? Kinetic energy H F minus H F naught, वो हम पढ़ के आए हैं। अगर मैं चाहता हूं कि ये पूरा प्रोसेस रुक जाए तो मैंने बैटरी को पलट दिया, बैटरी को पलट दिया तो अब इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन ये हो गई, ये इलेक्ट्रिक फील्ड इन इलेक्ट्रॉन्स के ऊपर इधर फोर्स लगाएगी, मतलब इनको नेगेटिव पोटेंशियल एनर्जी ऑफर करेगी। जब इनकी पोटेंशियल एनर्जी, जब इनकी नेगेटिव पोटेंशियल एनर्जी और काइनेटिक एनर्जी का सम जो है वो शून्य हो जाएगा तो यहां से इलेक्ट्रॉन बाहर नहीं निकलेगा, या निकलेगा भी तो वापस चला जाएगा कैथोड प्लेट। अरे बात समझ आ रही है? उस पर्टिकुलर वोल्टेज पर, जिस वोल्टेज पर, जिस नेगेटिव वोल्टेज पर ये प्रोसेस रुक गया, उस नेगेटिव वोल्टेज को बोलते हैं स्टॉपिंग पोटेंशियल। क्या बोलते हैं भैया? क्या बोलते हैं भैया? इनको बोलते हैं स्टॉपिंग, स्टॉपिंग पोटेंशियल। अब सुनो, अब सुनो, अब सुनो, अब सुनो, यही सारा गेम है। क्या बोलते हैं सर? Stopping potential. निकलने वाला जो इलेक्ट्रॉन था, समझो, निकलने वाले इलेक्ट्रॉन के पास काइनेटिक एनर्जी थी, निकलने वाले इलेक्ट्रॉन के पास काइनेटिक एनर्जी थी। हम अगर उस उस रिएक्शन को, मतलब यहां से निकलने वाले इलेक्ट्रॉन्स को अगर रोकना चाहते हैं तो जितनी इसकी काइनेटिक एनर्जी है उतना ही नेगेटिव पोटेंशियल एनर्जी हमको इसको देना पड़ेगा। अरे क्लियर है? नेगेटिव पोटेंशियल एनर्जी हमको देना पड़ेगा और इन सब का जो सम होना चाहिए वो किसके बराबर होना चाहिए?
शून्य के बराबर। तो kinetic energy sir minus potential energy. और कितने लोग जानते हैं इलेक्ट्रोस्टैटिक्स में पोटेंशियल एनर्जी का फॉर्मूला होता है Q into we. अरे क्लियर है, जिस वोल्टेज पे रुका है वो वोल्टेज कितना है, we not. Charge क्या है सर, इलेक्ट्रॉन, उसका चार्ज कैसा है, नेगेटिव। तो हमारे पास जो काइनेटिक एनर्जी हो जाती है वो बराबर हो जाती है ईवी नॉट के। बोलो बात समझ आई क्या, बोलो बात समझ आई क्या? और अगर समझ आई तो मेरा एक वर्ड मार्क करना, बहुत ध्यान से सुन के मार्क करना, और वो वर्ड क्या है, काइनेटिक एनर्जी कितनी थी सर? काइनेटिक एनर्जी जो थी वो H F minus H F naught थी। पोटेंशियल एनर्जी कितनी थी? अरे भैया पोटेंशियल एनर्जी कितनी थी बताओ तो जरा, पोटेंशियल एनर्जी कितनी थी, ईवी नॉट या माइनस ईवी नॉट? सोच के बताओ पोटेंशियल एनर्जी कितनी थी। अगर मुझे इस निकलने वाले इलेक्ट्रॉन को इस मेटल सरफेस से निकलने से रोकना है तो वो जितनी काइनेटिक एनर्जी से निकल रहा है उतनी ही नेगेटिव में पोटेंशियल एनर्जी इसको चाहिए, तभी तो नेट एनर्जी जीरो होगा। अरे क्लियर है ना? तो kinetic energy equals to EV naught. अरे अरे नहीं, गड़बड़ मत करना, potential energy equals to minus EV naught. Kinetic energy किसके बराबर है? प्लस ईवी नॉट के, माइनस ईवी नॉट के बराबर नहीं है। अरे नहीं रे गधेड़े, नहीं रे गधेड़े, ऐसे नहीं करना यार, यही तो किताबों में हमें नहीं मिल पाता है। हम सीख लेते हैं sir kinetic energy EV naught के बराबर हो जाएगा। अरे फील तो लो, ईवी नॉट क्या है? Kinetic energy plus potential energy का सम जीरो होना चाहिए, मतलब यहां से निकलने वाले इलेक्ट्रॉन के पास कोई एनर्जी रहनी ही नहीं चाहिए। अरे क्लियर है? काइनेटिक एनर्जी कितना होता है sir? H F minus H F naught, वो हम जानते हैं। पोटेंशियल एनर्जी कितना होगा सर? चार्ज मेरा इलेक्ट्रॉन है, चार्ज कैसा है सर? नेगेटिव है, वोल्टेज कितना है? We not, तो potential energy minus EV naught होगा। तो kinetic energy equals to minus times potential energy. तो ये जो ईवी नॉट मिल रहा है इसको बिल्कुल भी ऐसे मत पढ़िएगा कि kinetic energy equals to, kinetic energy equals to sir minus EV naught. अरे काइनेटिक एनर्जी पोटेंशियल एनर्जी के बराबर नहीं है, काइनेटिक एनर्जी और पोटेंशियल एनर्जी का सम जीरो है। गड़बड़ मत करना, गड़बड़ मत करना। काइनेटिक एनर्जी जो है ना वो ईवी नॉट है और पोटेंशियल एनर्जी जो है वो माइनस ईवी नॉट है। बहुत बारीकी से कॉन्सेप्ट सिखा रहा हूं, तो बहुत बारीकी से समझना, तब जाके समझ आएगा। तो क्यू को, बट क्यू को तो साइन के साथ रखते थे ना बेटा, हाँ बिल्कुल रखते थे, क्यू को साइन के साथ ही रखते थे। अरे भाई तभी तो हमने यहां पर पोटेंशियल एनर्जी क्या लिखा, minus EV naught, charge of electron negative होता है। अरे समझे कि नहीं, अरे समझे कि नहीं? बोलो भैया, बोलो भैया, यस या नो, यस या नो? हाँ मंसूब खान कह रहे हैं सर न्यू सिलेबस से पढ़ा रहे हो क्या? यस बेटा बिल्कुल नो, बिल्कुल न्यू सिलेबस से पढ़ा रहा हूं, ठीक है।
रख तो दिए हैं सर माइनस क्यू ई। हाँ तो पोटेंशियल एनर्जी में चार्ज का कैरेक्टर कंसीडर करते हैं, पोटेंशियल एनर्जी में चार्ज के कैरेक्टर के साथ रखा जाता है। अरे ठीक है, हाँ चलो बहुत बढ़िया। ज्योतिरादित्य जी कह रहे हैं सर रिपीट, क्या रिपीट? समझो समझो, ये तुम्हारा मेटल प्लेट था, ये तुम्हारा कैथोड वाला मेटल प्लेट था, यहां से जो इलेक्ट्रॉन निकल रहा था इसकी काइनेटिक एनर्जी कुछ थी, ये काइनेटिक एनर्जी कुछ थी। अगर मैं यहां से निकलने वाले इलेक्ट्रॉन को रोकना चाहता हूं कि ये ना निकले तो टोटल एनर्जी कितनी होनी चाहिए सर? टोटल एनर्जी शून्य के बराबर होनी चाहिए, मतलब kinetic energy plus potential energy शून्य के बराबर होनी चाहिए। काइनेटिक एनर्जी अपनी काइनेटिक एनर्जी है, potential energy sir, potential energy का फॉर्मूला होता है sir Q into V naught, जहां Q charge के कैरेक्टर के साथ रखा जाता है। तो चार्ज क्या है सर? इलेक्ट्रॉन। कैसा कैरेक्टर है सर? नेगेटिव। ध्यान से देखिएगा, तो minus EV naught, minus EV naught equals to zero. तो काइनेटिक एनर्जी कितना आया सर? काइनेटिक एनर्जी निकल के आया ईवी नॉट, काइनेटिक एनर्जी निकल के आया plus EV naught. Potential energy क्या है? माइनस ईवी नॉट। तभी तो दोनों का सम जीरो हो जाएगा और तभी तो कोई इलेक्ट्रॉन बाहर नहीं निकलेगा, तब इलेक्ट्रॉन की टोटल एनर्जी शून्य हो जाएगी। बोलो समझ आया कि नहीं? बोलो समझ आया कि नहीं? यस सर, बहुत बढ़िया, वेरी गुड, क्या बात है बच्चों, बहुत बढ़िया, तुम लोग तो एकदम दिल ही जीत ले रहे हो आज तो यार, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, वेरी गुड, वेरी गुड, चल भाई बहुत अच्छा, बहुत बढ़िया भाई, चलो बहुत अच्छा, वेरी गुड सर। ये बात अपने को क्रिस्टल क्लियर हुई। यहां तक हमको एक बात समझ आई, क्या समझ आया कि सर देखो भाई, देखो क्या स्टोरी समझ आई, इसको डिलीट मारो, इसका तो कोई मतलब ही नहीं है। क्या स्टोरी समझ आई, ये स्टोरी समझना, ये स्टोरी समझना, स्टोरी ये समझ आई हमको कि अगर हम एक ग्राफ ड्रॉ करते हैं किसके किसके बीच का सर, अगर हम एक ग्राफ ड्रॉ करते हैं, एक ग्राफ ड्रॉ करते हैं voltage versus, voltage versus current का, वोल्टेज वर्सेस करंट का, तो हमको ये क्लियर है करंट कौन सी करंट सर? फोटो करंट। कौन सी करंट सर? Photo current. तो हमको ये क्लियर है कि एक वोल्टेज पर, ध्यान से देखना, एक वोल्टेज ऐसा होगा सैचुरेशन वोल्टेज वीएस, जिसके आगे अगर आप वोल्टेज बढ़ाओगे तो करंट पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। क्यों नहीं पड़ेगा? क्योंकि यहां से निकलने वाले, यहां जो इलेक्ट्रॉन्स का क्लाउड बना था, सारे इलेक्ट्रॉन्स पार्टिसिपेट कर गए हैं, अब उतने ही नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स यहां से एमिट हो रहे हैं, एनोड पर जा रहे हैं और ये साइकिल कंप्लीट हो चुकी। फिर हमने कहा कि अब एक काम करो, इस वोल्टेज को घटाना शुरू करो। जब हमने इस वोल्टेज को घटाना शुरू किया तो हमने देखा कि एक एक पर्टिकुलर, जब हमारा अप्लाइड वोल्टेज शून्य हो गया, उस शून्य वोल्टेज पर भी हमको कुछ ना कुछ करंट मिल रहा है। और उसके बाद जब हमने वोल्टेज को रिवर्स कर दिया, बैटरी के वोल्टेज को रिवर्स कर दिया, तो क्या मिला, क्या देखने को मिला सर? एक वोल्टेज है वी नॉट, जिस पर क्या हो रहा है, जिस पर क्या हो रहा है सर, जिस पर, जिस पर भाई साहब हमारा ये पूरा का पूरा जो सिस्टम काम कर रहा था ये रुक जा रहा है, इसके अंदर करंट शून्य हो जा रही है। अरे क्लियर है? हाँ सर क्रिस्टल क्लियर है। अब एक बात समझो कि यहां पर मैं एक कंक्लूजन पे पहुंचता हूं, वो कंक्लूजन क्या होता है, काइनेटिक एनर्जी ईवी नॉट है जो बराबर है H F minus H F naught के।
मतलब ईवी नॉट, यहां से अगर हम स्टॉपिंग पोटेंशियल वी नॉट या वी, जो ये भी वी हम ड्रॉ कर रहे हैं, ये वी इक्वल्स टू कितना हो जाएगा, ये H F minus E minus H F naught by E हो जाएगा। अरे समझ रहे हो क्या, अरे समझ रहे हो क्या, ये V naught equals to H F by E minus of H by E into F naught है। ये we not ये वोल्टेज नहीं है, ये वी यहां से लेकर यहां तक का पूरा वोल्टेज है। इस बात का ख्याल रखिएगा, गड़बड़ मत करिएगा वरना मामला गड़बड़ हो जाएगा, ये बात समझिए, ठीक है। अरे ठीक है, नॉन कंडक्टिंग शेल के पोटेंशियल के क्वेश्चन कंबाइन करो ना प्लीज। अरे भाई अपन बेसिक बेसिक चीजें पढ़ रहे हैं, बेसिक बेसिक चीजें पढ़ो, ठीक है, बिना मतलब फालतू की चीजों को नहीं, फालतू की चीजों को नहीं यहां पे लेकर आना है। अभी जो चीज जहां पड़ी हुई है वहां पड़े रहने दो। मेरा काम बस इतना सा पढ़ाना है कि भाई साहब आपका जेई मेंस में पूरा चार सवाल निकल जाए, पांच सवाल निकल जाए, ठीक है। चलो आओ देखो, आ जाओ भाई, देखो यहां पर आपके पास हो गया V naught equals to H F by E minus of H F naught by E. अच्छा एक बात और समझो कि ये जो आपके पास पूरा फोटो इलेक्ट्रिक एक्सपेरिमेंट का सेटअप था, ध्यान से देखना, ये पूरा जो फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट का सेटअप था कि इधर आपके पास एनोड था, यहां पर आपके पास एक बैटरी का वोल्टेज था, इधर आपके पास कैथोड था, ठीक है, ठीक है भैया, ये आपका सॉरी ये आपका एनोड है, ये आपका एनोड है और ये आपका क्या है सर, ये आपका कैथोड है, ठीक है सर। यहां पर हमने, यहां पर हमने एक बल्ब लिया है, अरे बात समझ आ रही है, इसकी इंटेंसिटी है I one. अगर मैं इसकी इंटेंसिटी को बढ़ाकर क्या कर दूं, आई टू कर दूं, तो बोलो यहां से निकलने वाले इलेक्ट्रॉन्स की काइनेटिक एनर्जी पर क्या फर्क पड़ेगा। देखते हैं कौन इसका सही आंसर कर पाता है। जो सही आंसर करेगा कमेंट बॉक्स में हम उसको जरूर अप्रिसिएट करेगा। क्या है सही आंसर? हम कह रहे हैं कि बताइए अगर हम इस इंटेंसिटी को बढ़ाकर आई टू कर दे रहे हैं तो यहां से जो इलेक्ट्रॉन्स निकल रहे हैं इनकी काइनेटिक एनर्जी पर क्या फर्क पड़ेगा। काइनेटिक एनर्जी ऑफ इलेक्ट्रॉन बढ़ेगा, घटेगा, वही रहेगा, नो चेंज। चलो भैया बढ़ेगा घटेगा वही रहेगा, बताना है। A B C, A B C, kinetic energy बढ़ेगा घटेगा वही रहेगा। अगर हम इंटेंसिटी बढ़ा रहे हैं तो क्या होगा सर? इलेक्ट्रॉन की काइनेटिक एनर्जी, इंटेंसिटी का मतलब सर आप नंबर ऑफ फोटॉन्स का फॉलिंग बढ़ा रहे हो, फोटॉन की एनर्जी नहीं बढ़ा रहे हो, और अगर आप ऐसा कर रहे हो तो कोई इफेक्ट नहीं होगा। तो सही आंसर क्या हो जाएगा सर? सही आंसर नो चेंज हो जाएगा। अच्छा एक और बात बताओ, एक और बात बताओ कि अगर मैं इंटेंसिटी बढ़ा रहा हूं, इसका मतलब इलेक्ट्रॉन एमिशन का जो नंबर होगा, इलेक्ट्रॉन एमिशन का नंबर जो होगा ये बताओ, इलेक्ट्रॉन एमिशन का नंबर बढ़ेगा घटेगा नो चेंज। देखिए कौन आंसर सही करता है। इलेक्ट्रॉन एमिशन का नंबर बढ़ेगा घटेगा नो चेंज। सोच समझ के आंसर करेंगे, एकदम प्यार से आंसर करेंगे भैया। इलेक्ट्रॉन एमिशन का नंबर जो है वो बढ़ेगा। अरे वाह, अरे वाह, मतलब अगर मैं कहूं कि मेरा यहां पर एक स्विच लगा हुआ है, ध्यान से सुनना, अगर मैं कहूं कि मेरा यहां पर एक स्विच लगा हुआ है और ये स्विच ओपन है, अब मैंने इसकी इंटेंसिटी I1 से बढ़ाकर I2 कर दी, तो यहां पर यह बताओ जो इलेक्ट्रॉन्स इकट्ठा होंगे इनका नंबर बढ़ जाएगा? हां मास्टर साहब, इनका नंबर बढ़ जाएगा। मतलब सर अगर नंबर बढ़ गया और हम स्विच को क्लोज कर रहे हैं, हम स्विच को क्लोज कर रहे हैं, तो ये बताओ अब इन सारे इलेक्ट्रॉन्स को खींचने के लिए मुझे और ज्यादा वोल्टेज लगाना पड़ेगा या पहले ही वोल्टेज पे काम चल जाएगा? पहले ही वोल्टेज पे काम चल जाएगा। सोचो, सोच समझ के आंसर करना, सोच समझ के आंसर करना। हम क्या कह रहे हैं? हम कह रहे हैं कि यहां से जो इलेक्ट्रॉन्स निकल रहे हैं अगर इनका नंबर बढ़ गया, क्यों बढ़ गया सर? इंटेंसिटी बढ़ाने का मतलब है कि नंबर ऑफ फोटॉन्स बढ़ गए। अगर ज्यादा फोटॉन गिरेंगे तो इलेक्ट्रॉन्स के निकलने की प्रोबेबिलिटी बढ़ जाती है, मतलब ज्यादा इलेक्ट्रॉन्स निकलते हैं। अगर नंबर ऑफ फोटॉन्स बढ़ जा रहे हैं तो नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स का एमिशन बढ़ जा रहा है। अगर नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स बढ़ गए हैं तो यह बताइए कि अब इन सारे इलेक्ट्रॉन्स को खींचने के लिए मुझे क्या ज्यादा वोल्टेज लगाना पड़ेगा? यस सर, ज्यादा वोल्टेज लगाना पड़ेगा, मतलब सैचुरेशन वोल्टेज बढ़ जाएगा। यस सर, तो सैचुरेशन वोल्टेज वीएस डैश हो जाएगा। अरे क्लियर है? सैचुरेशन वोल्टेज आपका वीएस डैश हो जाएगा, जिसके बाद करंट कांस्टेंट हो जाएगी। लेकिन सोचो, लेकिन सोचो अब क्या है भैया, अब हम क्या कर रहे हैं, अब हम क्या कर रहे हैं, धीरे धीरे इस वोल्टेज को घटा रहे हैं, तो करंट घट रही है, घट रही है, घट रही है, घट रही है, घटती गई, घटती गई। एक समय ऐसा आया कि जब हमने इस वोल्टेज को घटाकर शून्य कर दिया। जब वोल्टेज को घटाकर शून्य कर दिया तो हमको जो करंट मिल रही थी, फोटो करंट मिल रही थी, जो I one intensity पर थी, अब उससे ज्यादा मिल रही है, अब उससे ज्यादा मिल रही है। क्यों सर? क्योंकि अब ज्यादा फ्री इलेक्ट्रॉन्स हैं जो एनोड तक जा रहे हैं। अरे क्लियर है? लेकिन सोचो, लेकिन सोचो, क्या हर इलेक्ट्रॉन की काइनेटिक एनर्जी उतनी ही है जितनी पहली सिचुएशन में थी? हाँ सर, अभी तो हमने बताया। तो मतलब सबको रोकने के लिए सेम नेगेटिव पोटेंशियल एनर्जी देनी पड़ेगी। हाँ सर, सबको सेम पोटेंशियल एनर्जी देनी पड़ेगी। सबको सेम पोटेंशियल एनर्जी देने का मतलब क्या है? सबका स्टॉपिंग पोटेंशियल सेम होगा। ओह ओह ओह, क्या बात समझ आ रही है कि नहीं? क्या बात समझ आ रही है कि नहीं? ये है कंप्लीट पीएचडी। क्या है सर? ये है सर कंप्लीट पीएचडी। चलो भैया, चलो भैया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, वेरी गुड, वेरी गुड। खींचने के लिए, सारे इलेक्ट्रॉन्स को खींचने के लिए हमको ज्यादा वोल्टेज चाहिए होगा, लेकिन रोकने के लिए बराबर चाहिए होगा। क्यों रोकने के लिए बराबर चाहिए होगा? क्यों? क्योंकि सारे इलेक्ट्रॉन्स की एनर्जी सेम है, सारे इलेक्ट्रॉन्स की एनर्जी सेम है। अरे भाई साहब, यहां we not हो जाएगा। लेकिन अब हम, अब हम स्टोरी में थोड़ा ट्विस्ट ले आ रहे हैं। अब अगला स्टोरी का ट्विस्ट देखिएगा, फुल ऑन पीएचडी, पूरा फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट एकदम फोटो की तरह दिमाग में सेट कर देंगे। बस उसके लिए थोड़ा सा एफर्ट, थोड़ी ईमानदार मेहनत, और हम थोड़े लाइक्स के भूखे हैं, थोड़े सब्सक्राइब के भूखे हैं, और भाई साहब थोड़े शेयर के भूखे हैं। तो हमारे लिए इतना एहसान कर दीजिए कि थोड़ा लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब बढ़वा दीजिए, ठीक है। हमको अच्छा लगेगा कि आज हमारे बच्चों ने हमारे लिए काम किया है, हम कल इनके लिए और मेहनत करके आएंगे। देखो भैया, सुनना भाई साहब, सुनना भाई साहब, सुनना भाई साहब, अब हम कह रहे हैं, अब हम कह रहे हैं, क्या कह रहे हैं भाई, अब हम क्या कह रहे हैं कि यहां पर आपके पास, यहां पर आपके पास ये प्लेट्स है, ठीक है सर, यहां पर आपके पास बैटरी है, ठीक है सर, ये बैटरी है सर, बहुत बढ़िया सर, बैटरी है सर, इसके ऊपर ऐसे लाइट पड़ रही है। हम कह रहे हैं कि हमारे पास दो बल्ब है, हमारे पास दो बल्ब है, ठीक है, दो बल्ब है, एक बल्ब B1 है, एक बल्ब B2 है। बहुत अच्छे से स्टोरी को समझना। इसका जो फ्रीक्वेंसी है B1 का F1 वो कम है किससे, F2 से, लेकिन दोनों किससे ज्यादा है? ये जो दोनों है F1 F2 से कम है, लेकिन ये दोनों किससे ज्यादा है सर? ऐसे लिख लेते हैं, ऐसे थोड़ा अरेंज कर लेते हैं। एक मेटल की इसकी जो थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी है वो F naught है, इस F naught से बड़ा है F1 और इससे बड़ा है F2। अरे क्लियर है? मतलब क्या है सर? मतलब इसका क्या है sir? Energy of bulb one, photon of bulb one is greater than energy of photon of bulb two. अच्छा, अगर हम कह रहे हैं कि ये भी 10 वाट का है और ये भी 10 वाट का है, इसका क्या मतलब है? दोनों 10 वाट के होने का क्या मतलब है सर? दोनों अगर 10 वाट के हैं तो इसका सिंपल सा मतलब है कि number of photons falling, number of photons falling दोनों में क्या है सर? दोनों 10 वाट के हैं, मतलब दोनों का इंटेंसिटी सेम है, दोनों का पावर सेम है, मतलब number of photons falling same है, number of photons falling same है। ठीक है, हमने कहा अब हम यूज कर रहे हैं पहले बल्ब वन, पहले बल्ब वन से मैंने कहा जब इसके ऊपर गिरे और यहां पर हमने एक बैटरी लगाया, मतलब स्विच लगाया, ये स्विच ओपन था, तो जब यहां पर ये लाइट गिरी तो इलेक्ट्रॉन्स निकले और ये इलेक्ट्रॉन्स यहां क्लाउड के फॉर्म में इकट्ठा हो गए या स्पेस चार्ज जिनको कहा जाता है उसके फॉर्म में इकट्ठा हो गए। अब इन इलेक्ट्रॉन्स को हमको कहां तक लेकर जाना था सर? इन इलेक्ट्रॉन्स को कैथोड से लेकर एनोड तक लेके जाना था। जब कैथोड से एनोड लेके जाना था तो हमने क्या किया, इस स्विच को क्लोज कर दिया। जैसे ही स्विच को क्लोज किया इसके बीच में इलेक्ट्रिक फील्ड आया और सारे इलेक्ट्रॉन्स जो थे वो इधर की तरफ भागने लगे। ठीक है भैया, जब इधर की तरफ भागने लगे, ध्यान से सुनना मेरी बात बहुत अच्छे से सुनना, जब इलेक्ट्रॉन्स इधर की तरफ भागने लगे तो करंट आने लगी। अब हम वोल्टेज बढ़ाने लगे, बढ़ाने लगे, बढ़ाने लगे, करंट बढ़ने लगा, वोल्टेज बढ़ाने लगे, करंट बढ़ने लगा। अरे भैया बहुत बढ़िया। तो जब हम पहली सिचुएशन को ग्राफ पर प्लॉट करने आए तो क्या ग्राफ प्लॉट किया हमने? कहा कि भैया एक वोल्टेज ऐसा था जिसको हम सेचुरेशन वोल्टेज बोल रहे हैं, जिस वोल्टेज के बाद करंट कांस्टेंट हो गया। वही सेम कहानी, photo current versus photo current versus applied voltage. फिर हमने सोचा चलो इसको अब रोकते हैं। तो जब हम रोकने पर आए, ध्यान दीजिएगा, जब हम रोकने पर आए तो हमने कैसे रोका इसको, फील करिएगा। रोकने पर आए तो हमने क्या किया, पहले वोल्टेज को घटाना शुरू किया, घटाते घटाते देखो सैचुरेशन से जब नीचे लेके आए वोल्टेज तो करंट घटने लगा। एक समय ऐसा आया कि हमारा सैचुरेशन वोल्टेज जीरो हो गया, फिर भी यहां से निकलने वाले इलेक्ट्रॉन्स को इस इलेक्ट्रिक फील्ड ने वो इनर्शिया दे दिया था जिसकी वजह से ये सीधा जाके एनोड प्लेट को हिट कर रहे थे। हां, कुछ भटक गए, कुछ कोलिजन की वजह से भटक गए, तभी ये करंट कम हो गया, लेकिन इलेक्ट्रॉन्स ठीक ठाक क्वांटिटी में एनोड वाली प्लेट पर पहुंच रहे थे तो हमको करंट मिल रहा था। अब हमको इसको रोकना था तो हमको क्या करना पड़ेगा सर? इस बैटरी को पलटना पड़ेगा सर। पॉजिटिव इधर, नेगेटिव इधर, पॉजिटिव इधर, नेगेटिव इधर, मतलब भैया, मतलब भैया इलेक्ट्रिक फील्ड इधर पॉजिटिव से नेगेटिव की तरफ चली जाएगी। अगर इलेक्ट्रिक फील्ड इधर पॉजिटिव से नेगेटिव की तरफ चली जाएगी, मेरी बात ध्यान से सुनिएगा, तो वो इलेक्ट्रॉन्स को पोटेंशियल एनर्जी देगी नेगेटिव में, पोटेंशियल एनर्जी देगी नेगेटिव में, और एक वोल्टेज हमको मिला V not, जिस पर यह रिएक्शन रुक गई। ऐसा क्यों हुआ? क्योंकि उस समय सर इसकी जो काइनेटिक एनर्जी थी वो किसके बराबर हो गई? वो सर ईवी नॉट के बराबर हो गई। और पोटेंशियल एनर्जी किसके बराबर हो गई सर? माइनस ईवी नॉट के बराबर हो गई। अरे क्लैरिटी है? हाँ सर, रिएक्शन रुक गया। अब हमने कहा एक काम करो, ये बल्ब वन का सिचुएशन था, ये बल्ब वन का सिचुएशन था। अब उसके बाद हमने कहा बल्ब टू ले आओ। बल्ब टू ले आए तो पहले बल्ब से कितने फोटॉन्स निकल रहे थे सर? एन। कितने फोटॉन्स गिर रहे थे सर? एन। दूसरे बल्ब से कितने फोटॉन्स गिरेंगे सर? एन। पहले बल्ब से कितने इलेक्ट्रॉन्स निकल रहे थे सर? एन या एन डैश। तो दूसरे बल्ब से भी कितने निकलेंगे बोलो? जब मैं इस बल्ब की जगह B1 की जगह B2 bulb use कर लूंगा तो यहां से जो इलेक्ट्रॉन क्लाउड बन रहा है नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स का, इन नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स पर कोई फर्क पड़ेगा कि नहीं पड़ेगा? बोल भैया, इन नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स पर कोई फर्क पड़ेगा कि नहीं पड़ेगा? सर रिलेशन उल्टा लिख दिया आपने। नहीं बेटा, हम एकदम सही लिखे हैं, रिलेशन एकदम सही लिखे हैं, तुम चिंता मत करो। Kinetic energy EV naught, potential energy minus EV naught, तभी दोनों का सम क्या होगा? जीरो। ठीक है, चलो भाई आ जाओ भैया, एम्स आईआईएससी बेंगलोर। चल बेटा सुन, ध्यान से सुन, ध्यान से सुन, अच्छे से सुनेगा तो ज्यादा मजा आएगा। अब हम कह रहे हैं कि भैया B1 को हमने यूज किया, B2 की फ्रीक्वेंसी कितनी है सर? F2, F1 से ज्यादा है। अगर फ्रीक्वेंसी ज्यादा है, दोनों का पावर सेम है, मतलब दोनों से गिरने वाले नंबर ऑफ फोटॉन सेम थे, तो दोनों से निकलने वाले इलेक्ट्रॉन सेम होंगे। बस पहले वाले से जो इलेक्ट्रॉन्स निकल रहे थे उनकी एनर्जी थोड़ी कम होगी दूसरे वाले से निकलने वाले इलेक्ट्रॉन से। तो दूसरे वाले इलेक्ट्रॉन की जब बात करोगे, नंबर सेम है तो सैचुरेशन करंट तो सेम रहेगा, सैचुरेशन करंट तो सेम रहेगा। अगर निकलने वाले इलेक्ट्रॉन्स का सोचो, निकलने वाले इलेक्ट्रॉन्स का नंबर सेम है तो सैचुरेशन करंट सेम रहेगा, क्योंकि सैचुरेशन करंट तो rate of flow of charge है ना भैया। तो जितने कैरियर पहले थे उतने ही कैरियर अभी भी हैं। लेकिन जब हम वोल्टेज घटाना शुरू किए दूसरे वाले के लिए, दूसरी कंडीशन में, तो हमको यहां पर जो करंट मिल रहा था ना, उन दोनों में स्लाइट डिफरेंस था। क्यों डिफरेंस था? क्योंकि जब ये बैटरी का वोल्टेज शून्य हो गया तो ये जो इलेक्ट्रॉन्स निकल रहे हैं दूसरी सिचुएशन में इनके पास ज्यादा काइनेटिक एनर्जी है। अगर ज्यादा काइनेटिक एनर्जी है तो थोड़ा जल्दी पहुंचेंगे, थोड़ा जल्दी पहुंचेंगे तो थोड़ी ज्यादा करंट दौड़ाएंगे। अब उसके बाद क्या, निकलने वाले इलेक्ट्रॉन्स की काइनेटिक एनर्जी ज्यादा है तो इनको रोकने के लिए हमको ज्यादा पोटेंशियल एनर्जी देना पड़ेगा। मतलब अब जो हमारा दूसरी सिचुएशन में काइनेटिक एनर्जी होगा वो ईवी नॉट डैश होगा और पोटेंशियल एनर्जी कितना हो जाएगा, माइनस ईवी नॉट डैश होगा, और आपको जो सैचुरेशन वोल्टेज है वो वी नॉट डैश कहीं यहां मिलेगा। बोलो बात समझ आ रही है कि नहीं? बोलो बात समझ आई कि नहीं? क्या पूरा फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट एकदम तगड़े से भेजे के अंदर सेट हुआ कि नहीं हुआ? आदित्य गेमिंग कह रहे हैं सर एटम न्यूक्लियाई भी होगा इसी में। हाँ बेटा, एटम भी होगा, न्यूक्लियाई भी होगा और सेमीकंडक्टर डिवाइसेस भी होगा। पूरा पढ़ाएंगे, एकदम निश्चिंत रहो, एकदम निश्चिंत रहो, पूरा पढ़ाएंगे। बोलो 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 बोलो, बात समझ आई क्या? अरे बोलो भैया, बात समझ आई तो जरा बोल देना भारत माता की। बोलो जल्दी बोलो, भारत माता की जय। हाँ सारे चैप्टर्स के लिए आऊंगा भैया, सारे चैप्टर्स के लिए आऊंगा, तुम चिंता मत करो। अच्छा बल्ब टू वापस बता दें, बल्ब टू कितने वॉट का था? ध्यान से सुनो, एक बार में ध्यान से सुनना। बल्ब टू दस वॉट का था, बल्ब वन कितने वॉट का था? दस वॉट का। मतलब बल्ब वन से अगर हजार फोटोन गिरे तो बल्ब टू से भी हजार ही गिरे। अगर बल्ब वन से सौ इलेक्ट्रॉन बाहर निकले तो बल्ब टू से भी सौ इलेक्ट्रॉन बाहर निकले। तो भैया सैचुरेशन करंट दोनों का सेम हो गया, क्योंकि दोनों से जो नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स का एमिशन था वो सेम था। अच्छा, उसके बाद कहानी क्या आती है? उसके बाद कहानी क्या आती है सर? एफ नॉट वन। अच्छा, हाई रिलेशन कह रहे उल्टा लिख दिए हैं। हाँ ये रिलेशन तो उल्टा लिख दिए, मतलब मेरी भावनाओं को समझो, जो हम बोले थे उस स्टेटमेंट पे ध्यान दो, सिंबल पे मत ध्यान दो, सिंबल पे मत ध्यान दो, अरे स्टेटमेंट पे ध्यान दो यार, स्टेटमेंट जो बोले थे वो ध्यान दो। हाँ ठीक है, हाँ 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 हाँ, रुको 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 रुको, ध्यान से सुनो मेरी बात, अच्छे से सुनो। बल्ब वन का फ्रीक्वेंसी बल्ब टू के फ्रीक्वेंसी से कम था, बल्ब वन का फ्रीक्वेंसी बल्ब टू के फ्रीक्वेंसी से कम था, तो बल्ब वन से जो इलेक्ट्रॉन निकल रहे थे उनकी काइनेटिक एनर्जी कम थी और बल्ब टू से निकलने वाले इलेक्ट्रॉन्स की काइनेटिक एनर्जी ज्यादा होगी। ठीक है, चलो बल्ब वन की अगर हम बात करें तो जब हम इस स्विच को क्लोज कर रहे हैं तो यहां पर इलेक्ट्रॉन क्लाउड बना हुआ था सौ इलेक्ट्रॉन्स का, वो सारे इधर भागे और जब सारे भाग गए तो हमको सैचुरेशन करंट मिल गया। जब हम इस वोल्टेज को घटाना शुरू किए, घटाना शुरू किए, एक समय ऐसा आया कि वोल्टेज जीरो हो गया, लेकिन फिर भी करंट था क्योंकि इन इलेक्ट्रॉन्स के पास डायरेक्शन था एनोड पर जाने का, जो उनको इलेक्ट्रिक फील्ड ने रहते हुए इनके मास और इनके इनर्शिया की वजह से इधर प्रोवाइड कर दिया। हाँ, कुछ भटक जा रहे हैं लेकिन फिर भी एक अमाउंट में वहां पर इलेक्ट्रॉन्स पहुंच रहे हैं, तो हमको रोकना है अगर इनको तो अपोजिट पोलैरिटी में पोटेंशियल देना पड़ेगा, एनर्जी देनी पड़ेगी। तो वो वी नॉट वोल्टेज ऐसा वोल्टेज था जिस पर ये रुक गए।
अब उसके बाद दूसरी सिचुएशन आई जब हमने बल्ब टू यूज किया, तो बल्ब टू का पावर सेम होने का मतलब है कि बल्ब टू से भी सेम नंबर ऑफ फोटॉन्स गिरे, तो सेम नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स बाहर निकले। लेकिन बल्ब टू के, बल्ब टू के इलेक्ट्रॉन्स जो निकल रहे थे, सिंस बल्ब टू की फ्रीक्वेंसी ज्यादा है तो बल्ब टू के जो इलेक्ट्रॉन्स निकल रहे थे उनकी एनर्जी भी ज्यादा होगी। अगर उनकी एनर्जी ज्यादा होगी तो वो जल्दी जल्दी एनोड पर पहुंचेंगे, लेकिन नंबर सेम होने की वजह से सैचुरेशन करंट सेम रहा। अब जब हम रिवर्स कर रहे हैं, रिवर्स कर रहे हैं, रिवर्स कर रहे हैं, एक समय ऐसा आया कि जब हमने इसको घटा के जीरो कर दिया तब भी यहां से इलेक्ट्रॉन्स इधर पहुंच रहे थे। तो saturation current, sorry voltage zero पे जो करंट अपने पास आ रही थी वो करंट थोड़ी ज्यादा मिलेगी दूसरी सिचुएशन में। क्यों? क्योंकि दूसरी सिचुएशन में इलेक्ट्रॉन्स के पास ज्यादा एनर्जी है तो वो जल्दी जल्दी एनोड पर पहुंचेंगे। तो अगर दूसरी सिचुएशन में इलेक्ट्रॉन के पास ज्यादा एनर्जी है तो इनको रोकने के लिए, इनको रोकने के लिए हमको ज्यादा नेगेटिव में पोटेंशियल एनर्जी देनी पड़ेगी। अरे क्लियर है? लेकिन सर काइनेटिक एनर्जी की वजह से कोई मूव होता है ना, को पे जीरो होने का क्या फायदा? क्या कह रहे हो भैया स्वयं वर्मा, एक बार फिर से करना, एक बार फिर से कहना, ठीक है। हाँ भक्ति आरएसएस कह रहे हैं सर प्रणाम, सर रिपीट दिस। भैया आवाज थोड़ा सा पीछे करके देख लीजिए, बहुत ज्यादा रिपीट कर दिए हैं, ठीक है। चलिए आइए, चलिए आइए भैया, देखिए आ जाइए, आ जाइए, देखिए देखिए आइए कहानी को एक बार फिर से, इसी वाली कहानी को मैं दोबारा से रिव्यू करा देता हूं, ध्यान से समझिएगा। ये मेटल प्लेट है, ऐसे समझो, ये मेटल प्लेट है, समझो भैया ये मेटल प्लेट है, यहां के ऊपर ऐसे फोटॉन्स गिर रहे हैं, यहां से इलेक्ट्रॉन्स का एमिशन हो रहा है। यहां पर जो पहले फोटॉन्स गिर रहे हैं, ये जो बल्ब वन से निकल रहे हैं, मान लीजिए हमने कहा इनका पावर 50 what है, इनका पावर 50 what है, लेकिन इनकी फ्रीक्वेंसी जो है वो F1 है। और एक बल्ब आपके पास दूसरा है बल्ब टू, इसका पावर कितना है सर, इसका भी पावर 50 what है, इसकी फ्रीक्वेंसी F2 है। और F2 जो है वो बड़ी है किससे, F1 से। ध्यान से सुनिएगा, F2 बड़ी है F1 से और ये दोनों बड़े हैं किससे, F0 से। अगर दोनों F0 से बड़े हैं तो दोनों इलेक्ट्रॉन बाहर निकालेंगे, लेकिन फर्क क्या होगा, फर्क क्या होगा समझना। F2 से निकलने वाले इलेक्ट्रॉन्स की kinetic energy of electron 2 will be greater than kinetic energy of electron 1। Number of electrons emitted from 2 will be equal to number of electrons emitted from 1। ये बात ध्यान से देखिएगा। ये क्या है सर, ये क्या है सर, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स का एमिशन, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स का एमिशन। अरे क्लियर, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स का एमिशन। तो इससे क्या पता चला, इससे पता चला कि अगर नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स सेम है तो भैया जो सैचुरेशन करंट होगा IS, वो क्या होगा सर, सेम होगा। IS क्या होगा सर, सेम होगा। अच्छा सर, एक जब हम अप्लाइड वोल्टेज कितना कर देंगे, जीरो। जब हमारा अप्लाइड वोल्टेज शून्य हो जाएगा, बहुत अच्छे से सुनिएगा, तो अप्लाइड वोल्टेज जीरो हुआ तो I1 जो होगा वो छोटा होगा किससे, I2 से।
At V equals to zero I one will be less than I two. क्यों? क्योंकि इसके काइनेटिक एनर्जी जो है वन की वो कम है किससे? काइनेटिक एनर्जी ऑफ टू से। काइनेटिक एनर्जी ऑफ वन जो निकलने वाले इलेक्ट्रॉन्स है इनकी एनर्जी कम है। अरे क्लियर है? तो जिसकी काइनेटिक एनर्जी ज्यादा होगी उसको रोकने के लिए जो स्टॉपिंग पोटेंशियल लगाना पड़ेगा वो ज्यादा होगा। तो V naught one will be less than V naught two. अरे बोलो समझ आया क्या? अरे बोलो समझ आया क्या? अगर समझ आया तो कमेंट बॉक्स में थोड़ा लाइक कर देना, थोड़ा दिल बना देना, थोड़ा आग लगा देना, मुझे लगना चाहिए कि फील आया। अरे ठीक है, पूरा लॉजिक गेट तक रिड्यूस सिलेबस के अकॉर्डिंग होगा ना सर, बता दो प्लीज। हाँ रौनक, हाँ रौनक लूनिया, पूरा रिड्यूस्ड सिलेबस के हिसाब से पढ़ा रहा हूं, वो कुछ भी नहीं पढ़ा रहा हूं जो सिलेबस में नहीं है, उतना ही पढ़ाऊंगा जो सिलेबस में है। और अगर समझ आया तो बोल भाई भारत माता की जय। क्या बोलेंगे भैया? बीएन के जय, भारत माता की जय। यस सर, चलो सर बहुत बढ़िया sir, very good sir, very good sir. हाँ भैया रोज वन शॉट रहेगा, वन शॉट तो रोज चलेगा, वन शॉट तो रोज चलेगा। यस यस सर, चलो बच्चा चलो, बहुत बढ़िया, very good very good very good very good. आ जाओ आ जाओ, कहानी को और आगे लेकर चलते हैं। अरे सर, अरे सर अभी भी पढ़ना है क्या? और भी है क्या फोटो इलेक्ट्रिक्स में? हाँ सर अभी भी और है फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट में। देखो क्या मिला, एक एक्सप्रेशन मिला आपको EV naught equals to H F minus H F naught. अब हम कह रहे हैं, अब हम कह रहे हैं अप्लाइड वोल्टेज, अप्लाइड वोल्टेज मतलब अप्लाइड वोल्टेज क्या है सर? वी है। इसके वर्सेस फ्रीक्वेंसी का ग्राफ ड्रॉ करो, अप्लाइड वोल्टेज वर्सेस फ्रीक्वेंसी का ग्राफ ड्रॉ करो। कुछ नहीं हुआ, कुछ नहीं हुआ, बस इसी एक्सप्रेशन से हमने V naught equals to क्या कर दिया sir? H F by E minus H F naught by E कर दिया। अब समझो वाई एक्सिस पर क्या है सर? वाई एक्सिस पर वी है, एक्स एक्सिस पे क्या है? एफ है, और ये तो कांस्टेंट है सर, स्लोप हो गया। जब एक्स की वैल्यू जीरो है तो we not कितना है सोचो तो, जब x की वैल्यू जीरो है तो v कितना है सर? X की वैल्यू जीरो है मतलब f जब मेरा जीरो है तो v not कितना है सर? ये अपने पास minus H F naught by E, minus H F naught by E. This is the equation of straight line, this is the equation of straight line. ऐसे हमको यहां से स्ट्रेट लाइन मिल जाएगा। ये फ्रीक्वेंसी क्या हो जाएगा सर? ये फ्रीक्वेंसी हमारा थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी हो जाएगा एफ नॉट, और ये हमारा थीटा हो जाएगा। और जब हम v versus, याद रखना v versus frequency का ग्राफ ड्रॉ करेंगे बच्चा, तो यहां पर जो हमको tan theta, जिसको हम स्लोप, जिसको हम m बोलते हैं, ये h by E होता है। ये क्या होता है सर? ये h by E होता है। अब मान लीजिए हम कह रहे हैं कि मेटल प्लेट बदल दीजिए, मेटल प्लेट बदल देंगे तो बोलिए h by E पे कोई फर्क पड़ेगा क्या? ये जो आप पूरा फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट पढ़ रहे हैं, इसमें अगर इस प्लेट की जगह हम दूसरी प्लेट लगा दें तो क्या प्लैंक कांस्टेंट और चार्ज ऑफ इलेक्ट्रॉन पे कोनो फर्क पड़ेगा क्या?
अरे कोई फर्क पड़ेगा क्या? हाँ सर कोनो फर्क नहीं पड़ेगा, एच बाई ई ही आएगा। लेकिन अगर दूसरा प्लेट लोगे तो हो सकता है उसका एफ नॉट अलग हो जाए, एफ नॉट डैश हो जाए, बड़ा हो जाए। अगर एफ नॉट डैश बड़ा हो गया तब भी जो लाइन जाएगी वो सीधी जाएगी और ये दोनों पैरेलल होंगे क्योंकि दोनों का जो स्लोप होगा वो सेम ही होगा। इंटरसेप्ट क्या होगा सर? इंटरसेप्ट क्या होगा सर? याद रख लीजिएगा, ये सब नाम दिमाग में बैठा लीजिएगा। इंटरसेप्ट सर सी होता है, that is equal to minus of H of H F naught by. अगर यही सवाल तुमसे बन जाए, यही सवाल तुमसे बन जाए, यही सवाल तुमसे बन जाए, क्या बन जाए? द स्लोप, स्लोप ऑफ क्या भैया? Slope of, slope of V versus frequency curve is 45 degree. Slope of V versus F curve is 45 degree, 45 degree है। कितना है भैया? 45 डिग्री है। तो आपसे कहा जाएगा कि बताइए थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी क्या होगी। अगर स्लोप 45 डिग्री है तो बताइए, तो बताइए थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी क्या होगा। सोचिए, नहीं नहीं, गड़बड़ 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 गड़बड़। स्लोप आपके पास 45 डिग्री है, स्लोप आपके पास 45 डिग्री, हाँ ठीक है, स्लोप आपके पास 45 डिग्री है, बताइए थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी क्या होगा वीएफ कर्व में। ये आपके पास 45 डिग्री है, 45 डिग्री का स्लोप है। आपको पूछा गया, आपको पूछा गया कि बताइए भैया अगर स्लोप 45 डिग्री है तो थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी क्या होगा। बोलो भैया क्या हम कर पाएंगे? बोलो बोलो बोलो। स्लोप ऑफ वीएफ कर्व अगर 45 डिग्री है, हमसे कहा जाए कि एफ नॉट बताओ, थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी बताओ, क्या निकाल पाओगे? जल्दी बोलो, यस या नो। श्रुति मेश्रम कह रही है, श्रुति मिश्रम हाँ कह रही है सर सिलेबस कब तक खत्म होगा? सर सिलेबस भी खत्म हो जाएगा। देखो हम स्लोप क्या जानते हैं, स्लोप हम क्या जानते हैं सर? स्लोप हम एच बाई ई जानते हैं और ये कांस्टेंट होता है सर, स्लोप कांस्टेंट होता है। तो भैया स्लोप अगर कांस्टेंट है मतलब ये tan 45 है, मतलब क्या है सर, ये पॉसिबल ही नहीं है। tan 45 स्लोप पॉसिबल है क्या? tan 45 का स्लोप पॉसिबल नहीं है, स्लोप फिक्स रहता है, स्लोप फिक्स्ड रहता है। अगर स्लोप फिक्स रहता है तो भैया क्या फिक्स रहता है तो, अरे बात समझ आ रही है, स्लोप फिक्स रहता है तो इससे क्या सर, इससे हम थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी नहीं निकाल सकते, एफ नॉट नहीं निकाल सकते, एफ नॉट नहीं निकाल सकते। तो एफ नॉट निकलेगा किससे? नहीं निकाल सकते। तो एफ नॉट कैसे निकालेंगे? एफ नॉट निकालेंगे भैया इंटरसेप्ट से। तो सवाल क्या पूछेगा, सवाल क्या पूछेगा sir? Intercept, intercept of, Intercept of V versus S graph is, V versus S graph is 2 volt. अब बताइए कि थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी क्या है, एफ नॉट क्या है। V versus S, S graph का जो इंटरसेप्ट है वो 2 वोल्ट है। इसका क्या मतलब है? इसका मतलब है कि H F naught by E जो है वो 2 के बराबर है। H F naught by E किसके बराबर है सर? 2 के बराबर है, 2 वोल्ट के बराबर है। क्या हम एफ नॉट निकाल सकते हैं? हाँ सर निकाल सकते हैं। 2 इंटू ई की वैल्यू कितनी? 1.6 into ten to the power minus nineteen divided by कितना sir? Divided by H. H कितना? 6.6 into ten to the power minus thirty four. यहां से तुम एफ नॉट निकाल सकते हो। तो जब भी थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी पूछेगा तो थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी हमेशा तुमसे कहां से पूछेगा भैया? तुमसे इंटरसेप्ट से पूछेगा, ठीक है, तुमसे इंटरसेप्ट से पूछेगा। स्लोप हमेशा कांस्टेंट रहेगा। अगर मान लो तुमसे पूछ ले कि what is the ratio of the slopes of two metal surface, समझो अगर तुमसे सवाल पूछ ले रेशियो ऑफ, सवाल पूछ ले ratio of slope of, slope of two metal surface, two metal surface of, of threshold frequency, ध्यान से सुनना, ऑफ थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी, भैया मजा आ जाएगा सवाल देख के, threshold frequency F naught and to F naught. अरे क्लियर, अरे क्लियर भैया, अरे क्लियर भैया, ratio of slope of two metal surface of threshold frequency F naught and to F naught in, in किसमें, in V versus, in V versus F graph. क्या होता है भैया वी वर्सेस एफ ग्राफ में क्या होता है सर? देखो क्वेश्चन है, बहुत प्यारा क्वेश्चन है सर। मेटल सरफेस है, चाहे मेटल 1 रख लो चाहे मेटल 2 रख लो, सबका जो स्लोप होता है वो किसके बराबर होता है? Slope sir H by E के बराबर होता है। सर स्लोप सर कांस्टेंट रहता है, चाहे कौन सा मेटल ले लो। तो रेशियो क्या होगा? ई बाई एच नहीं बेटा, H by E, H by E, H by E, H by E, E by H नहीं, स्लोप एच बाई ई, ठीक है। अच्छा दोनों का स्लोप सेम है मित्र, देख रहे हो, देख रहे हो बेटा जी, दोनों का स्लोप सेम है, मतलब रेशियो कितना हो जाएगा? Ratio sir one is to one हो जाएगा, वन इज टू वन हो जाएगा। अभी देखिएगा jee mains में, हाँ इंटरसेप्ट चाहिए, yes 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 भाई, चलो बहुत बढ़िया। रेशियो कितना हो जाएगा sir? Ratio one is to one हो जाएगा। और इस पर खूब सारे भर भर के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। अब जैसे ये सवाल देखो, कह रहा है इन फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट, देखो जितनी चीजें मैं सिखाया हूं अभी तक, जितनी चीजें हम आपको सिखाए हैं, जितना भी चीज हम आपको बताए हैं, उन्हीं सारी चीजों के दम पे आप आराम से इसको निकाल ले जाइएगा। देखिए क्या सवाल है, इन फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट, देखना ध्यान से, in photo electric effect the photo current is proportional to the intensity of the incident radiation. क्या कह रहा है? The photo current is proportional to the intensity of incident radiation. अभी हम क्या पढ़ के आए?
अभी हम क्या पढ़ के आए हैं, देखिए भैया, देखिए भैया क्या पढ़ के आए हैं सर, क्या पढ़ के आए हैं, ये रहा। फोटो करंट किस बात पे डिपेंड कर रहा है? इंटेंसिटी ज्यादा होगा तो फोटो करंट ज्यादा होगा। क्यों सर? इंटेंसिटी बढ़ने का मतलब क्या है? नंबर ऑफ फोटॉन्स फॉलिंग बढ़ रहा है, मतलब नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स का एमिशन बढ़ रहा है, मतलब फोटो करंट बढ़ रहा है। अरे वाह, अरे वाह, मतलब इस सवाल का जो हमारा पहला स्टेटमेंट था, इस सवाल का जो हमारा पहला स्टेटमेंट था, कहां गया भैया सवाल? पहला स्टेटमेंट सही है। अरे क्लियर है, अरे क्लियर है। The photo current is proportional to the intensity of incident radiation. ज्यादा फोटोन गिराइएगा, ज्यादा इलेक्ट्रॉन निकलेगा तो ज्यादा करंट आएगा। अरे सही है। बी कह रहा है maximum kinetic energy with which photo electrons are emitted depends on the intensity of incident light. समझो समझो समझो, maximum kinetic energy with which photo electrons are emitted depends on the intensity of incident light. अरे क्लियर है क्या? ट्रू और फॉल्स, ट्रू और फॉल्स। बी वाला स्टेटमेंट बताओ सही है कि गलत है? बी वाला स्टेटमेंट बताओ सही है कि गलत है? Maximum kinetic energy of with which photo electrons are emitted depend upon intensity of incident light या फ्रीक्वेंसी ऑफ इंसिडेंट लाइट। फटाक से आंसर बताओ जरा। तो ये ऑप्शन बी जो है ये ट्रू है कि फॉल्स है? ऑप्शन बी जो है ये ट्रू है कि फॉल्स है? सर फॉल्स है। Kinetic energy, maximum kinetic energy frequency पे डिपेंड करती है, ना कि इंटेंसिटी पर। इंटेंसिटी का सीधा मतलब नंबर ऑफ फोटॉन से होता है। फॉल्स है सर। चलो सी बताओ, maximum kinetic energy with which the photo electrons are emitted depends on the frequency of incident light. C true है कि फॉल्स है? मास्टर साहब अभी तो बताए हैं ट्रू है। क्या है सर, क्या है सर? ट्रू है सर। अच्छा सर, अच्छा सर, ट्रू है सर, बहुत बढ़िया सर, बहुत बढ़िया सर। डी वाला स्टेटमेंट बताइए, the emission of photo electron requires a minimum threshold intensity of incident radiation. Threshold intensity होता है कि थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी होता है या थ्रेशोल्ड एनर्जी होता है? सर थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी या थ्रेशोल्ड एनर्जी होता है, थ्रेशोल्ड इंटेंसिटी तो कुछ नहीं होता है। तो ये वाला स्टेटमेंट क्या हो जाएगा सर? ये वाला स्टेटमेंट भी फॉल्स हो जाएगा। ये वाला भी स्टेटमेंट क्या हो जाएगा सर? फॉल्स हो जाएगा। प्लीज उनसे कहिए ना, क्या कहें भैया? Sir we want equilibrium by Sarvesh sir, Sarvesh sir will also come as he will get free. ठीक है, हाँ भाई चलो, उनसे कहा गया है वो जल्दी जुड़ जाएंगे, जल्दी जुड़ जाएंगे, जल्दी सिखा जाएंगे। ठीक है, ठीक है, ठीक है, चलो थोड़ा लाइक कर दो, थोड़ा शेयर कर दो, थोड़ा सब्सक्राइब कर दो, तब ना मजा आएगा। 276 पे अटका हुआ है, 300 तो पहुंचाओ कम से कम इसको। सी को बी ऑप्शन समझा था। अच्छा भाई, अच्छा चलो ई समझो, ई समझो, ई क्या कह रहा है? Maximum kinetic energy of photo electron is independent of the frequency of light. False sir.
Choose the correct option, मतलब ए और सी सही है, A and C only, that is C is the right answer. A and C only, A and C only. अरे समझ आया क्या, अरे समझ आया क्या, अरे समझ आया क्या? यस सर, चलो सर, चलो सर, बहुत बढ़िया सर, बहुत बढ़िया सर। अब ये सवाल देखिए, ये सवाल कह रहा है the work function of aluminium and gold are 4.1 electron volt and 5.1 electron volt respectively. The ratio of the slope of stopping potential versus frequency plot for gold to that of aluminium. अबे देख यार, देख यार, अभी मैंने तुझे सवाल कराया, जैसे ही सवाल कराया तुरंत अपने पास आंसर आ गया, क्वेश्चन आ गया। The ratio of the slope of the stopping potential versus frequency plot for gold to that of aluminium is, क्या होगा इसका आंसर वह बता दीजिए जरा, तो इसका आंसर बता दीजिए, तो बताइए क्या इसका आंसर हमको करने का जरूरत पड़ेगा, जल्दी बोलो, जल्दी बोलो। बी होगा, यस सर, सर वन होगा। क्यों सर? स्लोप क्या होता है sir? Slope H by E होता है, और ये क्या रहता है सर? ये कांस्टेंट रहता है। ले 2023 में सवाल, 2023 में सवाल क्या है यार, क्या है यार, ऐसे टाइम पास, टाइम पास सवाल है। ये सवाल देखो जरा, ये सवाल देखो जरा, तो क्या सवाल कह रहा है, क्या सवाल कह रहा है, क्या सवाल कह रहा है। चलो इस क्वेश्चन के पार, इस क्वेश्चन पे आ जाओ। The variation of stopping potential V naught as function of frequency V nu of the incident light for a metal is shown in figure. The work function of the surface is 10 April second shift 2023। Work function पूछ रहा है, ये देख रहे हो, ये देख रहे हो, फ्रीक्वेंसी दे रखा है, कितना दे रखा है, 5 into ten to the power fourteen hertz. अरे क्लियर है, एफ नॉट तुमको दे रखा है कितना, 5 into ten to the power fourteen hertz. खूब सवाल लगाएंगे, कॉन्फिडेंस बढ़ाएंगे तुम्हारा कि तुमको यह एहसास हो जाए कि मैं कर सकता है, तुमको इस बात का एहसास हो जाए कि मैं कर सकता है। लो देखो क्या करेगा, क्या करेगा सर, थ्रेशोल्ड निकालना है, phi equals to sir H F naught हो जाता है। क्या हो जाता है, एच एफ नॉट हो जाता है। तो हम एच की जगह क्या लिखेंगे, लेकिन यहां आंसर किसमें दे रखा है, सब इलेक्ट्रॉन वोल्ट में, तो इससे जो मिलेगा वो किसमें मिलेगा, जूल में। तो क्या लिखोगे, 6.6 into ten to the power minus thirty four divided by F naught पांच into ten to the power fourteen divided by one point six into ten to the power minus ninety. तो फाइव इक्वल्स टू कितना मिल जाएगा, फाइव इक्वल्स टू कितना मिल जाएगा, सोलह चौक को चौसठ, फोर पॉइंट वन, सोलह चौक को चौसठ सर फोर पॉइंट वन। अरे क्लियर है, तो ये हमारे पास हो गया फोर पॉइंट वन, पांच एक कम में पांच, पांच चौक को बीस, twenty point one into ten to the power minus thirty four into ten to the power thirty three, मतलब कितना sir, two point zero one electron volt. इसके नियर बाई में देखो क्या है, इसके नियर बाई में देखो क्या है, इसके नियर बाई में twelve point two point zero seven है, बस खत्म बात हो गया। अरे समझ रहे हो क्या, बी तुम्हारे पास सटीक आंसर हो गया, कर लो, खुश हो जाओ, घर जाओ यार। देख रहे हो ऐसे टाइम पास टाइम पास चीजें आती है JEE mains में, कुछ खास बात नहीं है, कुछ खास बात नहीं है, खुद से तुम कर पाओगे। ये देखो, ये देखो, ये सवाल देखो, बताओ, ये सवाल देखो क्या कठिन है इसमें, कौन सी ऐसी खास बात है जो तुम नहीं लगा सकते हो। 10 अप्रैल सेकंड शिफ्ट दो, फर्स्ट शिफ्ट 2023 का सवाल है। लो दो तो इक्वेशन बनाओ, सॉल्व करो। चलो एक मिनट का समय देता हूं, चलो पढ़ के पहले समझा देता हूं, उसके बाद एक मिनट का समय देता हूं। स्क्रीन पर रहा तुम्हारे ये क्वेश्चन एक करोड़ का। अब metallic surface is illuminated with a radiation of wavelength lambda, the stopping potential is V naught. If the same surface is illuminated with a radiation of wavelength 2 lambda, the stopping potential becomes V naught by 4. The threshold wavelength for this metallic surface will be, threshold wavelength क्या होगा? दो इक्वेशन बनेगी, सॉल्व करो और ये एक करोड़ का सवाल का आंसर करो एक मिनट के अंदर। चलो भाई एक मिनट के अंदर इसका आंसर करेंगे, देखें कौन कौन कर पाता है। कमेंट बॉक्स भर जाना चाहिए आंसर से। साधारण सवाल है भैया, साधारण सवाल है भैया। चलो जल्दी करो, जल्दी करो भैया। मैं भैया ब्रह्मा भैया, अच्छा क्या बात है, क्या बात है, बहुत बढ़िया यार, बहुत सही, बहुत सही ढूंढे हो, बहुत बढ़िया भाई, बहुत बढ़िया। चलो जल्दी से इसका आंसर बताओ। एक मिनट आठ सेकंड हो गया, अभी तक आप लोग आंसर नहीं निकाल पाए, कमेंट बॉक्स आंसर से नहीं भरा। बी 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 बी, या क्या बात है, क्या बात है। चलो भैया चलो आ जाओ, देखो देखो भैया सॉल्व कर लेते हैं। जब हम कह रहे हैं कि जब हमारा ईवी नॉट है तो वो किसके बराबर है सर? ईवी नॉट बराबर है, वेवलेंथ कितना यूज कर रहे हैं सर? वेवलेंथ लैम्डा यूज कर रहे हैं सर, एच सी बाई लैम्डा। यहां पे क्या है सर? फाइव, ठीक है। दूसरी बार क्या हो गया sir? E V naught by four, और ये किसके बराबर हो गया सर? ये बराबर हो गया H C by two lambda minus five. हमको निकालना क्या था? हमको निकालना क्या था? The threshold wavelength for this metallic surfaces, the threshold wavelength for this metallic surfaces. तो क्या करें, क्या करें? ऊपर वाली इक्वेशन में चार से नीचे, नीचे वाली इक्वेशन में चार से मल्टीप्लाई कर दो। चार से मल्टीप्लाई कर दोगे तो क्या मिल जाएगा? तो मिल जाएगा sir H C by lambda equals to two H C by lambda minus four pi. अच्छा यहां पर क्या, यहां पर कितना माइनस फाइव है और यहां पे कितना हो जाएगा माइनस फोर फाइव। लो भैया दोनों को बराबर कर दी, दोनों को बराबर कर दिए तो मतलब क्या हो गया सर, मतलब क्या हो गया सर, मतलब क्या हो गया सर? फाइव का वैल्यू देखिए तो फाइव का वैल्यू हमारे पास क्या आ जाएगा? हमको निकालना क्या है, हमको क्या निकालना है? The threshold wavelength for this metallic surface. तो हमारे पास क्या हो जाएगा, फोर फाइव इधर आ जाएगा तो थ्री फाइव इक्वल्स टू कितना हो जाएगा, two H C by lambda, इधर चला जाएगा तो sir H C by lambda हो जाएगा। अरे क्लियर है सर, तो ये थ्री फाइव की जगह क्या लिख सकते हैं, H C by lambda naught equals to H C by lambda, इससे ये कट जाएगा तो लैम्डा नॉट इक्वल्स टू कितना हो जाएगा, थ्री लैम्डा।
Lambda not equals to कितना हो जाएगा सर? थ्री लैम्डा। डी जो होगा ये सही आंसर होगा। हाँ बहुत बढ़िया। सेमीकंडक्टर कब शुरू होगा? अभी बहुत समय है सेमीकंडक्टर शुरू होने में, अभी सेमीकंडक्टर शुरू होने में बहुत समय है सर। क्या यहां से बोर्ड्स का पढ़ सकते हैं? बिल्कुल पढ़ सकते हैं, बोर्ड एग्जाम ही पढ़ा रहा हूं। बोर्ड एग्जाम और jee mains दोनों का सिलेबस सेम है। हाँ थोड़ा हम लोग डेरिवेशन ओरिएंटेड नहीं रहेंगे, या हम केवल सवाल ओरिएंटेड रहेंगे। कॉन्सेप्ट सीखना है, सवाल समझना है, चैप्टर समझना है, तभी आपके लिए है, ठीक है। हाँ क्लास ड्यूरेशन टोटल हर्ष कह रहे हैं, पता नहीं भाई, वो तो हम भी नहीं जानते हैं, वो तो हम भी नहीं जानते हैं। दो सौ बयासी लाइक्स पे रुका है, इसको तीन सौ कर दो यार। क्या यार, क्या यार, कैसा प्यार हमारा तुम्हारा, तुम हमारे लिए काम नहीं कर रहे हो, हैं? धोखा दोगे, धोखा दोगे हैं? अरे एक तो वो सुना था ना, एक मीम देखता था, एक तो मीम देखा था, क्या था, क्या मीम था यार, लड़का मारता है ताड़ ताड़, छोटा सा बच्चा होता है मारता है, कहता है धोखा दे बे। हाँ भैया चलो आ जाओ, ये सवाल देखो, ये सवाल पढ़ो जरा। कह रहा है the threshold frequency of metal is F naught. When the light of frequency 2 F naught is incident on the metal plate, the maximum velocity of photoelectron is V1. When the frequency of incident radiation is increased to 5 F naught, the maximum velocity of photoelectron is V2. The ratio of V1 to V2 is. ये सवाल को हम होमवर्क के लिए छोड़ देते हैं, आराम से लगाइएगा, सस्ता सवाल है, कर ले जाइएगा, ठीक है। कैलकुलेशन कैसे सुधारें सर? कैलकुलेशन सुधारने का बस एक ही तरीका है कि खूब कैलकुलेशन करिए, इतना कैलकुलेशन वाला सवाल करिए, इतना कैलकुलेशन वाला सवाल करिए कि कैलकुलेशन अपने आप ही स्मूथ हो जाए। जान रहे हैं कि नहीं? जो चीज में खराबी है उसी की तो ज्यादा प्रैक्टिस करेंगे, ज्यादा प्रैक्टिस करेंगे, सब हो जाएगा। उर्वशी कुमारी कह रहे हैं सर रे ऑप्टिक्स कब स्टार्ट होगा? उसका नंबर सबसे आखिरी में आएगा, रे ऑप्टिक्स का नंबर सबसे आखिरी में आएगा। अभी चलो ये सवाल करते हैं, ये सवाल करते हैं। देखो कह रहा है from the photo electric effect experiment following observations are made, identify which of these are correct. चलो भैया बहुत फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट एक्सप्लेन किए हैं, देखें जरा कौन कौन इसका आंसर कर पाता है। एक मिनट का आंसर है, एक मिनट का सवाल है, मस्त पढ़ा रहे हैं सर, अमन यादव जी कह रहे हैं। हाँ भैया चलो भाई चलो आ जाओ। मराठा साम्राज्य, अरे भैया हिंदू मुस्लिम क्या ही फर्क पड़ता है यार, अपन मास्टर है, तुम स्टूडेंट हो, मन लगा के पढ़ाई करो, ठीक है। ये सब फालतू चीजें नहीं करी जाती है यार कमेंट बॉक्स में। चलो भैया क्या आंसर होगा सर? बी ओनली। अरे अब बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, भौकाली हो तुम लोग यार, चौंतीस सेकंड के अंदर आंसर कर देते हो। From the photoelectric effect experiment, following observation are made. Identify which of these are correct. The stopping potential depends only on the work function of the metal. नहीं भैया, डिपेंड करेगा कितनी एनर्जी से फोटॉन गिरा है, कितनी एनर्जी से इलेक्ट्रॉन निकला है। समझ आया क्या? समझ आया क्या? यस सर। चलो भाई, बी क्या कह रहा है? The saturation current increases as the intensity of incident light increases. हाँ सर, क्या होता है सर? इंटेंसिटी ऑफ लाइट बढ़ाएंगे तो नंबर ऑफ फोटो इलेक्ट्रॉन्स का एमिशन बढ़ जाएगा, तो सैचुरेशन करंट भी बढ़ जाएगा, मतलब बी जो है वो सही है। The maximum kinetic energy of photo electron depend on the intensity of incident light, गलत है। क्यों सर? ये किस बात पे डिपेंड कर रहा है? ये गिरने वाले फोटॉन की एनर्जी के ऊपर डिपेंड करता है। डी क्या कह रहे हैं? Photo electric effect can be explained using wave theory of light. ना भैया, इतना सारा समस्या समझा दिए जो फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट में काम नहीं करता है। ठीक है, यस सर, तो सही आंसर कौन सा हो जाएगा? बी ओनली। ओहो, 2023 का सवाल था, क्या बात है। यह भी सवाल है, यह सवाल होमवर्क है, खुद से लगाएंगे, खुद से लगाएंगे, खुद से लगाएंगे, खूब सवाल छोड़ेंगे। यह सवाल भी होमवर्क है, खुद से लगाएंगे, स्लाइड तुरंत रिटेन करेंगे, सेम क्वेश्चन जैसे दिखेंगे उन सबको अपने आप से करते चले जाएंगे। इसी वजह से हम स्लाइड में ज्यादा क्वेश्चंस लेकर आए हैं। <coughs> ठीक है भैया, सचिन गर्ग कर रहे हैं, इग्नोर करो सर। हाँ भाई वही कर रहे हैं भाई। हाँ भाई चलो आ जाओ, आ जाओ, आ जाओ, आ जाओ, आ जाओ, आ जाओ। अब मराठा साम्राज्य कह रहे हैं आप, जय श्री राम बोलो। अरे गधेड़े, अरे गधेड़े। <laughs> चल भाई कोई बात नहीं, कोई बात नहीं यार, ठीक है। रिपीटेड सवाल फ्रॉम 2019, यस, और क्या रिपीट होता है भाई, सेम क्वेश्चन रिपीट होता है। ये थोड़ा सा अलग है, ये थोड़ा सा अलग है। देखो ये क्या कह रहा था, electric field at point associated with the light of wave E equals to 200 sin 6 into 10 to the power 15 t plus sin 9 into 10 to the power 15 t volt per meter given H आपको दे रखा है 4.14 into 10 to the power minus 15 electron volt second. If the light falls on the metal surface having work function 2.50 electron volt, the maximum kinetic energy of the photoelectron will be. Photo electron का मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी कितना होगा, क्या बता सकते हैं? Maximum kinetic energy of photo electron कैसे निकालेंगे? सर काइनेटिक एनर्जी निकालना है sir H F minus H F naught. अब चैलेंज तो ये था कि भैया काइनेटिक एनर्जी निकालना है, H F, H F naught तो हमको गिवन है, वर्क फंक्शन कितना गिवन है 2.50 इलेक्ट्रॉन वोल्ट गिवन है। सारा चैलेंज एच एफ निकालने का था। तो यहां देखो साइन ओमेगा टी ये रहा, साइन ओमेगा टी ये रहा, ये वाली फ्रीक्वेंसी ज्यादा है। अब ये वाली फ्रीक्वेंसी ज्यादा है तो इससे जो इलेक्ट्रॉन निकलेगा उसकी काइनेटिक एनर्जी ज्यादा होगी, तो फ्रीक्वेंसी कितनी होगी सर? ओमेगा कितना गिवन है sir? 9 into ten to the power fifteen. तो फ्रीक्वेंसी कितना निकालेंगे सर? फ्रीक्वेंसी क्या होता है सर? ओमेगा इक्वल्स टू अपने पास हो जाता है 2 पाई एफ। बोलिएगा मास्टर साहब, 9 into ten to the power fifteen, frequency हो गया कितना? 4.5 divided by pi into ten to the power fifteen. अरे क्लियर है, अरे क्लियर है, हाँ सर क्लियर है।
अरे बात समझ आ रही है, अरे बात समझ आ रही है, यस सर, अब तो हमको नहीं करना चाहिए। अब देखो एच तुमको जब इलेक्ट्रॉन वोल्ट में दे ही, इलेक्ट्रॉन वोल्ट सेकंड में दे ही दिया है, तो एच एफ निकाल दो ना डायरेक्टली इलेक्ट्रॉन वोल्ट में कितना दे रखा है, ये सुनो 4.14, 4.14, देखो नो, देखो नो, 4.14 into ten to the power minus fifteen into, into 4.5 divided by 3.14, 3.14 into ten to the power fifteen, किसमें आ गया सर? इलेक्ट्रॉन वोल्ट में। अब ये वैल्यू निकाल दो, 2.50 में से घटा दो, काइनेटिक एनर्जी आ जाएगा, जो आ जाएगा वो आंसर। थोड़ा गणित तो आपसे करवाएगा, थोड़ा गणित तो आपसे करवाएगा, हाँ थोड़ी गणित तो इतना तो थोड़ा कैलकुलेशन पे कमांड रखिएगा कि ये गलती ना हो, वरना गलत हो जाएगा तो थोड़ा आपके लिए बेजा हो जाएगा, समझ रहे हैं? हाँ ओमेगा टी, ओमेगा वाला टू पाई एफ का फॉर्मूला अल्टरनेटिंग करंट से आता है। अच्छा पहली बार आप अल्टरनेटिंग करंट में देखे थे, वैसे हम लोग तो पहली बार इसको सर्कुलर मोशन में पढ़ा देते हैं। आप बहुत समय लगा, बहुत अच्छा सर, अच्छा सर, बहुत बढ़िया बेटा, बहुत बढ़िया, वेरी वेरी गुड। ये सवाल लगाओ जरा, तो ये सवाल लगाओ जरा, तो क्या कह रहा है, in photo electric experiment ultraviolet light of wavelength 280 nanometre is used with lithium cathode having work function इतना। If the wavelength of incident light is switched to 400 nanometer, find out the change in the stopping potential. Find out the change in stopping potential. Stopping potential में कितना चेंज होगा? पहले वाले से स्टॉपिंग पोटेंशियल निकालो, दूसरे वाले से स्टॉपिंग पोटेंशियल निकालो, अरे भैया दोनों को माइनस कर दो। और समझ आ रहा है, सवाल निकल रहा है तो बोल देना भारत माता की जय। बोलो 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 बोलो, जल्दी बोलेंगे। नेक्स्ट वीडियो किस चैप्टर का होगा सर? अभी पोल कराएंगे, अभी देखते हैं आप लोग में से कौन कौन चाहता है कि अगला चैप्टर ईएमआई एसी का हो, और कितने लोग चाहते हैं अगला chapter heat transfer and thermodynamics का हो। हाँ बोलो भैया, कितने लोग चाहते हैं कि अगला सेशन ईएमआई एंड एसी का हो? ईएमआई एंड एसी का सेशन कितने लोग चाहते हैं? अगला सेशन सैटरडे को होगा ईएमआई एसी। और कितने लोग चाहते हैं कि अगला सेशन जो लिया जाए वो अगला सेशन पूरा हीट ट्रांसफर का लिया जाए, ईएमआई एसी। अभिमन्यु कुमार कह रहे हैं ये क्या पी रहे हैं, इसको कहते हैं काढ़ा। क्या कहते हैं भैया? काढ़ा, अदरक वाली चाय जिसमें बिना दूध का है। EMI AC, EMI AC, EMI AC, अरे क्या बात है। चलो भाई, शिवम कह रहे हैं सर आप बहुत अच्छे हो, thank you भाई, thank you भाई, thank you भाई। ईएमआई एसी के, ईएमआई एसी के पक्ष में वोट ज्यादा है तो अगला सेशन हमारा सैटरडे को होगा, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन और अल्टरनेटिंग करंट दोनों चैप्टर एक ही बार में करा देंगे। छोटे छोटे चैप्टर से मस्त एकदम पढ़ा देंगे, दिमाग में एकदम सेट करवा देंगे, तुम भी खुश हो जाओगे, कहोगे क्या बात है।
चलो भैया, तो in photo electric experiment ultraviolet light of wavelength 280 nanometre is used with with lithium cathode having work function 2.5 electron volt. ले भैया, तो हमारे पास क्या है सर, हम ईवी नॉट इक्वल्स टू जानते हैं क्या, 12400 अपॉन लैम्डा इन, अच्छा 12400 नैनोमीटर है, तो लो भैया 1240 upon lambda in nanometre minus five. तो पहली सिचुएशन में क्या कहा जा रहा है, पहली सिचुएशन में find out the change in stopping potential. तो पहली सिचुएशन में चलो stopping potential V naught one मान लो, तो ईवी नॉट वन कितना हो जाएगा, 1240 डिवाइडेड बाई कितना, 280 माइनस फाइव, वर्क फंक्शन कितना है, वर्क फंक्शन 2.5 इलेक्ट्रॉन वोल्ट है, इससे ये कट जाएगा और 1240 कट जाएगा क्या 28 से, ये अपने पास इक्वेशन वन हो गया। इक्वेशन टू देखो, ईवी नॉट टू कितना हो जाएगा, 1240, 12400 नहीं 1240 है, 1240 है, इससे कट गया, 1240 डिवाइडेड बाई कितना हो गया सर, 400 नैनोमीटर माइनस 2.5, ये अपने पास इक्वेशन टू हो गया। लो भैया, आपको V naught one minus V naught two निकालना है, कौन सा बड़ा होगा, कौन सा बड़ा होगा सर, वी नॉट वन बड़ा होगा, वी नॉट टू छोटा होगा, तो V naught one minus V naught two कर दो, तो E V naught one, E V naught one minus V naught two करिएगा तो ये देखिए 2.5 से 2.5 कट जाएगा, क्या मिलेगा, एक सौ चौबीस बट्टे अट्ठाईस माइनस एक सौ चौबीस बट्टे चालीस। अरे सॉल्व कर लो आंसर, सॉल्व कर लो आंसर, आंसर नहीं मतलब ये अपने पास V naught one minus V naught two कितना मिलेगा सर, इलेक्ट्रॉन वोल्ट। इलेक्ट्रॉन से इलेक्ट्रॉन कट जाएगा तो भैया कितना आ जाएगा, ये हमारे पास आ जाएगा वोल्ट। लो भाई हमारे पास कितना, घटाओ उठा लो, मल्टीप्लाई मल्टीप्लाई कर लो, मल्टीप्लाई मल्टीप्लाई कर लो। चलो ईएमआई एसी कराएंगे, ईएमआई एसी कराएंगे, पूरा ईएमआई एसी दिमाग में सेट कर जाएंगे, लेकिन इसका आंसर क्या होगा? हाँ लगता है फिक्स पैटर्न के क्वेश्चन आते हैं, एकदम फिक्स पैटर्न। जब कुछ नया है ही नहीं, जब कुछ ऐसा खास नया है ही नहीं, तो सवाल में नया क्या, जबरदस्ती थोड़ी कुछ पूछ लेंगे यार, जबरदस्ती थोड़ी कुछ पूछ लेंगे। अब ये सवाल देखो, क्या सवाल है ये, क्या टाइम पास क्वेश्चन है। मैं तो ऐसे क्वेश्चंस को बिना पेन चलाए लगा दूं यार। 17 मार्च सेकंड शिफ्ट 2021 का सवाल है, क्या कह रहा है, Two identical photo, photo cathodes receives the light of frequency F1 and F2 respectively. If the velocities of the photoelectrons are coming out are V1 and V2 respectively, then, then अपने पास सही आंसर क्या हो जाएगा, V1 square minus V2 square equals to 2h by m F1 minus F2। अब ये सवाल देख कितना सस्ता सवाल है, 17 मार्च सेकंड शिफ्ट 2021 का क्वेश्चन। पहली इक्वेशन क्या सर, पहली equation sir kinetic energy of one, kinetic energy of पहला photo electron one upon two M V one का स्क्वायर इक्वल्स टू कितना sir, H F minus five, H F one minus five.
दूसरा कितना, one upon two M V two square that is equal to H F two minus five. अरे ए में से बी को माइनस कर दो ना यार, तो V one square minus V two square equal to कितना हो जाएगा, फाइव से फाइव कट जाएगा, तो H F one minus H F two divided by कितना, डिवाइडेड बाई कितना, अरे एच को बाहर कर लो चाहो तो, एच को बाहर कर लो चाहो तो, एच को बाहर कर लो चाहो तो, F one minus F two, F one minus F two multiplied by two divided by M, two H by M, F one minus F two B will be the right answer. इसी तरह के सेम रिपीटेड क्वेश्चन ही है फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट के, और भाई और इसके अलावा कुछ भी नहीं, ठीक है। शिवम सर कह रहे हैं सर आप राजवंत सर से अच्छा पढ़ाते हो। नहीं भाई, मेरा किसी से कंपटीशन नहीं है, मेरा युद्ध मेरे खुद से है, ठीक है। मैं हर दिन खुद को बेहतर करने की रेस में भागता हूं। सब मास्टर एफर्ट डाल के पढ़ाते हैं, सब पढ़ा रहे हैं, सब सिलेक्शन दे रहे हैं, सब अच्छा कर रहे हैं अपने अपने जीवन में, ठीक है। सबको अप्रिसिएट करो, please do not compare anyone, ठीक है। आनंद मित्र कहाँ के हो, पहली बार देख रहा हूं। अच्छा भैया, अच्छा भैया, चलो भैया, चलो बहुत बढ़िया, वेरी गुड। हाँ भाई समझ गया, लव you बेटा, लव you यार, लव you यार। देखो खुद से खुद की जीत में भागना है, ठीक है, खुद से खुद की दूरी तय करनी है। एक कविता है, बहुत प्यारी सी कविता है, क्या कविता है, जंगल जंगल भटक रहा है मृग अपनी कस्तूरी को, कितना मुश्किल है तय करना। The God, the supreme God is there, I am nothing, बस उनका एकमात्र साधक हूं, ठीक है, जिनके एफर्ट से, जिनकी मर्जी से मैं इतना एफर्ट डाल पा रहा हूं कि अगर मेरी वजह से आप में से किसी का भी जीवन में कुछ अच्छा हो जाए भैया, तो इससे बेहतर हम अपने जीवन में कुछ नहीं मानते हैं। मौज लीजिए, पढ़ाई लिखाई करिए, याद रखिएगा बस कि जब हमारी वजह से अगर आपका सिलेक्शन वलेक्शन हो जाए तो कहिएगा हाँ मास्टर ने कुछ तो सिखाया था वन शॉट में, अरे सिखाया था। कभी शायरी सुनाया करो, सुना तो दिए, सुना तो दिए, इतनी बढ़िया शायरी सुना यार, लाइन का मतलब ही नहीं समझ आया होगा। चलो बहुत बढ़िया, वेरी गुड। अच्छा देखो इसमें हम पांच छह सवाल मुफ्त का छोड़ दिए हैं, इन सारे सवालों को लगाना, सारे सवालों को लगाना। अब उसके बाद हमारा अगला टॉपिक स्टार्ट होता है, जिस टॉपिक का नाम है क्या, इस टॉपिक का नाम है wave nature of matter, that is de Broglie waves और मैटर वेव्स। डी ब्रॉगली वेव्स और मैटर वेव्स, क्या होता है डी ब्रॉगली वेव्स और मैटर वेव्स, समझना भैया। हाँ अब डी ब्रॉगली वेवलेंथ शुरू करते हैं, ठीक है। सर आपने डायलॉग मार के दिल जीत लिया, अच्छा भाई चल भाई बहुत बढ़िया, आ जाओ। डी ब्रॉगली वेवलेंथ क्या कहता है, डी ब्रॉगली वेवलेंथ कहते हैं कि भैया दुनिया में, दुनिया में अगर कोई भी मैटर है जिसको मैटर वेव्स के नाम से जाना जाता है, तो वो कुछ ना कुछ वेव अपने साथ एसोसिएट करती है। पहले फोटोन पर आते हैं, फोटोन के बारे में इन्होंने कहा, फोटोन के बारे में कहा कि भैया जो मोमेंटम होगा ना, जो मोमेंटम होगा ना फोटोन का, वो एच बाई लैम्डा होगा। अरे क्लियर है, अच्छा सर बहुत बढ़िया। और एनर्जी जो होगी वो क्या होगी sir, H C by lambda होगी।
एनर्जी क्या होगी sir? H C by lambda होगी। अच्छा सर, अगर मान लीजिए हम किसी पार्टिकल की बात कर रहे हैं, a particle, a particle of mass m, a particle of mass m is moving with velocity v, with velocity v। एक पार्टिकल है जिसका मास m है, जिसकी रफ्तार v है, अरे बात समझ आ रही है, तो वो कैसे वेव नेचर से एसोसिएटेड है, मतलब वेवलेंथ उसमें कैसे आती है? तो हम क्या जानते हैं सर? हम जानते हैं काइनेटिक एनर्जी जो होती है ना, वो किसके बराबर होती है? काइनेटिक एनर्जी जो होती है भैया वो one upon two M V के बराबर होती है, एम वी स्क्वायर के बराबर होती है। अब हम कह रहे हैं ऊपर एम से मल्टीप्लाई कर दो, एम से डिवाइड कर दो, तो काइनेटिक एनर्जी को हम लिख सकते हैं सर क्या? Sir P square by two M. ओहो ओहो ओ सर बहुत बढ़िया। काइनेटिक एनर्जी को हम लिख सकते हैं P square by two M, मतलब पी स्क्वायर इक्वल्स टू क्या लिख सकते हैं? Two M into kinetic energy. क्या लिख सकते हैं भैया? क्या लिख सकते हैं भैया? लिख सकते हैं two M into kinetic energy, मतलब P इक्वल्स टू कितना हो जाएगा? P इक्वल्स टू हो जाएगा under root of two M into kinetic energy. और P इक्वल्स टू क्या होता है sir? H by lambda. Momentum किससे एसोसिएटेड? अगर किसी भी पार्टिकल का मास m है, वो v रफ्तार से दौड़ रहा है, तो उसका मोमेंटम जो होता है वो h by lambda होता है। ये जरूरी नहीं कि ये मोमेंटम फोटॉन का ही हो, ये किसी भी पार्टिकल का जिसका मास m है उसका मोमेंटम h by lambda हो सकता है। यही है वेव पार्टिकल डुअलिटी, इसी को कहते हैं concept of hypothetical concept of matter waves. अभी और चर्चा करेंगे इसके बारे में। तो h by lambda equals to कितना sir? Under root of two M into kinetic energy. अच्छा मास्टर साहब, मतलब लैम्डा इक्वल्स टू क्या हो जाएगा सर? ये हो जाएगा h by under root of two M into kinetic energy. अरे क्लियर है क्या? अरे क्लियर है क्या? अगर समझ आया तो बोलना भारत माता की जय। अरे बोलो भारत माता की जय। अच्छा, अब इसी में तुमको हम फील दिलाते हैं, फील दिलाते हैं क्या कि अगर मान लीजिए हम कह रहे हैं कि ये आपके पास एक इलेक्ट्रॉन गन है, इसको आपने ऐसे V वोल्ट की बैटरी से कनेक्ट कर रखा है, तो जब हीटिंग होगी यहां पर, इसको बोला जाता है लो टेंशन। क्या बोला जाता है? लो टेंशन, मतलब वोल्टेज कम है और करंट ज्यादा है। जब ज्यादा करंट इसके थ्रू पास करेगा तो यहां से इलेक्ट्रॉन्स बाहर निकलेंगे। तो इन इलेक्ट्रॉन्स की काइनेटिक एनर्जी क्या होगी सर? ये कितने वोल्ट से, V वोल्ट से एक्सेलरेट किए गए हैं, तो यहां से निकलने वाले इलेक्ट्रॉन्स की जो काइनेटिक एनर्जी हो जाती है वो हो जाती है ई वी नॉट। अगर ये इलेक्ट्रॉन निकला, अगर इस इलेक्ट्रॉन गन से इलेक्ट्रॉन निकला, मान लो अगर आपके पास कोई एलिमेंट होता, अरे बात समझ आ रही है, जहां से कुछ अल्फा पार्टिकल निकलता, आप V वोल्ट से एक्सेलरेट कर रहे होते, तो इसका चार्ज Q है, तो काइनेटिक एनर्जी क्या हो जाता sir? Kinetic energy Q V naught हो जाता। कुछ गधा होते हैं डी ब्रॉगली के V not को ना फोटो इलेक्ट्रिक के पोटेंशियल में लेकर चले जाते हैं। स्टॉपिंग पोटेंशियल सर पढ़ाया था आपने, kinetic energy equals to E V naught. अरे गधा, वहां उस निकलने वाले इलेक्ट्रॉन को रोकने के लिए ऑफर किया गया पोटेंशियल था, यहां एक इलेक्ट्रॉन गन से निकलने वाला इलेक्ट्रॉन या एक रेडियो एक्टिव सब्सटेंस से निकलने वाला अल्फा पार्टिकल या किसी चार्ज पार्टिकल को we not volt से एक्सेलरेट करा जाएगा तो उसकी जो काइनेटिक एनर्जी होगी वो कितनी हो जाएगी, वो क्यू वी नॉट हो जाएगी। अरे समझ आया? अरे समझ आया? हाँ, ये किसी भी पार्टिकल के लिए डिफाइन होता है। एच बाई लैम्डा जो मोमेंटम होता है, जिसको आप फोटॉन का मोमेंटम कहते हैं, ये मोमेंटम किसी भी मैटर के लिए डिफाइन होता है। मतलब एच बाई लैम्डा को क्या सर हम एम इंटू we लिख सकते हैं? हाँ सर, और जैसे एम इंटू we लिखते हैं, mass is the characteristic of particle and lambda is the characteristic of wave, and now the magic happens, and it happens what? It happens a relation between particle nature and mass. अरे बात समझ आ रही है? Wave nature, particle nature and wave nature. अरे बात समझ आ रही है? एस्पिरेंट रजनीश कह रहे हैं सर लेट हो गया मैं, क्या मैं आज क्या करना चाहिए, शुरू से करूं या यहीं से शुरू करूं? तुम्हारी इच्छा, शुरू से कर लो, यहीं से शुरू कर लो, जैसा तुमको अच्छा लगे। तो अभी थोड़ी देर बाद एटम शुरू हो जाएगा, 15-20 मिनट मतलब आधे घंटे बाद एटम शुरू हो जाएगा, तो एटम्स में आ जाना, ठीक है। हाँ चलो देख लो, अगर पढ़ा हुआ है थोड़ा बहुत कॉन्सेप्ट आता है तो यहीं से भी शुरू कर सकते हो, सवालों की अच्छी प्रैक्टिस हो जाएगी। हाँ सर, तो ये गड़बड़ाएंगे नहीं, ये गड़बड़ाइएगा नहीं, इस ईवी नॉट को पोटेंशियल, स्टॉपिंग पोटेंशियल से मत रिलेट करना भैया। ये we not क्या है, जिस वोल्टेज से चार्ज पार्टिकल को एक्सेलरेट किया गया है। मतलब आप एक फॉर्मूला पढ़े हैं lambda equals to H by under root of two M into kinetic energy, two M into kinetic energy. अच्छा सर, अच्छा सर, ओके सर, तो आपके हिसाब से अगर किसी चार्ज पार्टिकल को we not voltage से एक्सेलरेट करा जा रहा है तो लैम्डा इक्वल्स टू हम क्या लिख सकते हैं, two M into Q into V naught, two M into Q into V naught. अच्छा ठीक है, चलो भैया अब हम तुम लोगों को कुछ बढ़िया बढ़िया स्टैंडर्ड चीजें बता रहे हैं, स्टैंडर्ड चीजें बता रहे हैं जिनको याद रखना, जिनका डेटा याद रखोगे तो बहुत फायदा होगा। अब ध्यान से सुनो, अगर तुमको इलेक्ट्रॉन का वेवलेंथ निकालना हो जो we not volt से एक्सेलरेट किया गया हो, तो इलेक्ट्रॉन का वेवलेंथ कितना निकल के आएगा sir? Lambda E. Sir Planck constant हम जानते हैं, सर प्लैंक कांस्टेंट हम जानते हैं क्या होता है, प्लैंक कांस्टेंट हम जानते हैं सर क्या होता है, सर प्लैंक कांस्टेंट होता है six point six into ten to the power minus thirty four divided by sir under root of, अब देखो इलेक्ट्रॉन का टू जानते हो सर, मास ऑफ इलेक्ट्रॉन जानते हो, yes sir nine point one into ten to the power minus thirty one, charge जानते हो, yes sir one point six into ten to the power minus nineteen, कितने वोल्ट से एक्सेलरेट करा गया है सर we not से, तो लैम्डा ऑफ इलेक्ट्रॉन जब इन सबको सॉल्व करते हो ना, जब इन सबको सॉल्व करते हो ना तो ये निकल के आता है twelve point two seven upon under root of V, V angstrom. अरे बोलो क्लियर है? अरे बोलो क्लियर है? या इसको ऐसे भी लिखा जाता है lambda of electron equals to angstrom वाला याद कर लो, one point two two seven divided by root V into root V into nanometre, ऐसे भी लिखा जाता है। दोनों याद कर सकते हो, नैनोमीटर वाला और एंगस्ट्रॉन वाला भी। ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, बोलो बात समझ आ रही है? बात समझ आ रही है तो बताएंगे भैया, बात समझ आ रही है तो बताएंगे भैया। भारत माता की जय। बोर्ड को अच्छे से देख लो, बोर्ड को अच्छे से देख लो, कोई डाउट लगे, कोई समस्या लगे फटाक से बता दो। कोई भी डाउट और कोई भी समस्या लगे एक क्षणिक मात्र की भी तो भी फटाक से बताइएगा सर, जल्दी बताइएगा सर। कोई समस्या या आगे बढ़ा जाए भाई, कोई समस्या या आगे बढ़ा जाए भाई, जल्दी बोलो, जल्दी बोलो भाई। देख लो भैया, देख लो भैया, फटाफट कमेंट बॉक्स चलाएंगे। मुझे तो नहीं लगता कि अब यहां के बाद किसी तरह की कोई समस्या होनी चाहिए, बट फिर भी अगर है तो बता दो, मैं सब सॉल्व करा दूंगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है भैया, ठीक है। हाँ सर, चलो सर, चलो सर, बहुत बढ़िया, very good sir, very good sir, very good sir. आहा आहा आहा, हाँ आ चलो भैया, नो समस्या सर, बहुत बढ़िया। अच्छा मान लो ये इलेक्ट्रॉन का है, अगर प्रोटॉन का निकालना हो तो, प्रोटॉन का निकालना हो तो, अरे प्रोटॉन का निकालना हो तो सब कुछ पता है, मास ऑफ प्रोटॉन पता है, चार्ज ऑफ प्रोटॉन पता है, we not. अरे क्लियर है, स्टॉपिंग पोटेंशियल जो भी है, ये स्टॉपिंग पोटेंशियल से मत रिलेट करिएगा। ये क्या है सर, ये एक्सेलरेटेड वोल्टेज है, एक्सेलरेटिंग वोल्टेज है। याद रखिएगा जितने वोल्टेज पर किसी भी चार्ज पार्टिकल को एक्सेलरेट किया गया है ये वो वोल्टेज है बच्चा, गड़बड़ मत करना, गड़बड़ मत करना। ये इसको क्या हो गया, हाँ भैया, हाँ भैया, हाँ भैया, हाँ भैया, चलो एक्सेलरेटिंग वोल्टेज है। प्रोटॉन का निकालना हो तो याद कर लेना 0.286 की 0.268, मुझे लग रहा है 0.268 होता है। अरे क्लियर है क्या, 0.268 होता है ना, नहीं 0.286 होता है, हाँ ठीक है। 0.286 divided by under root of V of angstrom, ऐसे रख लो, ऐसे रख लो। ये आपके पास प्रोटॉन होता है। ड्यूट्रॉन का नाम सुने हो क्या? अरे ड्यूट्रॉन का नाम सुने हो क्या? ड्यूट्रॉन का नाम सुने हो क्या, जिसके न्यूक्लियस में कितने प्रोटॉन होते हैं? ड्यूट्रॉन का नाम सुने हो जिसके न्यूक्लियस में दो प्रोटॉन होते हैं? जल्दी जल्दी याद कर लेना। ड्यूट्रॉन का होता है 0.202 upon under root of V angstrom. अरे क्लियर, अरे क्लियर है, ये सारे डेटा याद कर लेना। एक फॉर्मूला, दूसरा फॉर्मूला, तीसरा फॉर्मूला, और उसके बाद आ जाता है आपके पास हीलियम न्यूक्लियस, जिसको अल्फा पार्टिकल कहा जाता है। इसका 0.101 अपॉन रूट वी एंगस्ट्रॉन हो जाता है। अगर इसको याद कर लोगे तो बहुत फायदा हो जाएगा। कई बार बहुत ज्यादा कैलकुलेशन होने वाली चीजें आपसे बहुत आसानी से निकल जाती हैं। एस्पिरेंट रजनीश कह रहे हैं सर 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 हो जाएगा आज सेमीकंडक्टर भी हो जाएगा क्या? यस बेटा, सेमीकंडक्टर भी हो जाएगा। आठ घंटा नौ घंटा जो भी पढ़ाना पड़ेगा पढ़ा के सेमीकंडक्टर कंडक्टर सब सिखा के खत्म करके तभी घर जाएंगे, चिंता मत करो। दो सौ निन्यानवे लाइक्स हो चुके हैं, एक लाइक और बढ़ाना है, तीन सौ कर लेना है। हाँ हाँ हाँ, ठीक है, मास 4 टाइम्स हो जाता है तो बाहर आएगा तो 2 हो जाएगा। अरे क्लियर है, डिवाइड कर देंगे 202 को तो अपने पास कितना हो जाएगा सर, अपने पास कितना हो जाएगा, 0.101 हो जाएगा। अच्छा सर, अच्छा सर, बहुत बढ़िया सर, यहां तक कहानी क्लियर है, यहां तक कहानी क्लियर है। अब आ जाओ, अब देखो, अब इनकी जो हाइपोथेसिस थी प्रॉपर्टीज ऑफ मैटर वेव्स, जिसको हम क्या कह रहे थे कि मोमेंटम जो मास इनटू वेलोसिटी होता है वो एच बाई लेमडा से, एच बाई लेमडा से अपने पार्टिकल नेचर और वेव नेचर दोनों को एसोसिएट करता है। मतलब अगर कोई पार्टिकल है जिसका मास एम है, जिसकी रफ्तार v है, अरे बात समझ आ रही है, तो उसके थ्रू एक वेव एसोसिएट होती है जिसकी वेवलेंथ कितनी है, लैम्डा है, और ये वेवलेंथ कहलाती है मैटर वेव्स। ठीक है, हाँ सर, चलो, तो matter waves are different from electromagnetic waves. This is an obvious fact as matter waves are related to moving particle and independent of the fact that whether the particle is neutral or charged. Wave associate हो रही है अगर किसी मैटर की वजह से, तो उस मैटर वाले पार्टिकल की वजह से, उस मैटर वाले पार्टिकल के दौड़ने की वजह से वेव एसोसिएट हो रही है, डजंट मैटर कि उसका चार्ज क्या है। अरे बात समझ आ रही है, वो चार्ज है या न्यूट्रल है कोई फर्क नहीं पड़ता। और दूसरी मुद्दे वाली बात क्या है, matter wave travels with more than the speed of light. लेकिन इसके पीछे भी क्लॉज है, सुनिएगा ध्यान से, सुनिएगा ध्यान से। वेलोसिटी ऑफ मैटर वेव्स क्या लिखेंगे sir, F lambda. Velocity of matter waves क्या लिखेंगे sir, F lambda. Sir frequency क्या, फ्रीक्वेंसी सर क्या, फ्रीक्वेंसी को हम क्या लिख सकते हैं सर, फ्रीक्वेंसी को हम लिख सकते हैं ई बाई एच, और वेवलेंथ को क्या लिख सकते हैं सर, एच बाई पी। अरे फ्रीक्वेंसी एच इंटू एफ होता है ना भैया, फ्रीक्वेंसी एच इंटू एफ होता है ना, तो यहां से फ्रीक्वेंसी को लिख दिया ई बाई एच और लैम्डा को लिख दिया एच बाई पी। और एनर्जी जो होती है वो किसके बराबर होती है, वो एमसी स्क्वायर के बराबर होती है, डिवाइडेड बाय मोमेंटम किसके बराबर होता है सर, मास इंटू वेलोसिटी के। एच से एच कट गया, एम से एम कट जाएगा, ये आपके पास सी स्क्वायर बाई we आ जाएगा। ये अगर आप वैल्यू कैलकुलेट करोगे तो it will, it will come out as faster than the speed of light. But समस्या क्या है, समस्या क्या है कि ये जो मैटर वेव्स में जो वेव एसोसिएट होती है ना, वो पूरे सब्सटेंस की वजह से होती है। और जब खूब सारे छोटे छोटे पार्टिकल्स कंस्टिट्यूट करके एक ऑब्जेक्ट बनाते हैं, एक सब्सटेंस बनाते हैं, तो उसकी जो नेट रफ्तार होती है, वो उसके वेव की जो नेट रफ्तार होती है वो पार्टिकल की रफ्तार के बराबर हो जाती है। अरे बात समझ आ रही है, velocity of matter wave can be greater than the speed of light, ये पूरा थ्योरेटिकल फैक्ट है, इसी वजह से इसको डी ब्रॉगली हाइपोथेसिस कहा जाता है। ठीक है, हाँ भैया। लेकिन इसके बाद डी ब्रॉगली ने यह कह दिया group velocity is same as velocity of a body, whereas in the individual wave constituting the group theoretical moves, theoretically moves with the speed greater than that of light. ये थ्योरेटिकल कैलकुलेशन है, इसका वास्तविकता से अभी कोई संबंध नहीं है, अगर होता भी है तो संयोग मात्र कहा जाएगा। अरे ठीक है, बहुत आसान आसान बात है, इन सब के चक्करों में तो अपने को पढ़ना ही नहीं है।
अपने चक्करों में पढ़ना नहीं है, ये बेसिक बेसिक चीजें हटाओ इसको, कुछ नहीं, इसका कोई मतलब नहीं है, अपने JEE mains के कंटेंट से इसका कोई लेना देना नहीं है। इधर आ जाओ, सवाल पे आ जाओ सीधे, सवाल पे आ जाओ सीधे, सवाल पे आ जाओ सीधे। पूरा डी ब्रॉगली हाइपोथेसिस में तुम क्या पढ़े हो sir? Lambda, sir H equals to क्या, सर पी इक्वल्स टू क्या, सर एच बाई लैम्डा, ये किसके बराबर है सर? एमवी के। और लैम्डा का एक formula sir H by under root of two M into kinetic energy. अरे क्लियर, अरे क्लियर है। एक और फॉर्मूला पढ़े हैं सर, वो क्या पढ़े हैं sir? H by under root of two M into two M into kinetic energy की जगह हम लिख सकते हैं क्यू इंटू we. और इससे एसोसिएट करके हमने कुछ फॉर्मूले पढ़े हैं। क्या वेवलेंथ ऑफ इलेक्ट्रॉन सीखा है सर, ये कितना होता है? 12.27 upon under root of, upon under root of V naught angstrom. अच्छा ड्यूट्रॉन का क्या सीखा, प्रोटॉन का क्या है, प्रोटॉन का क्या है सर? प्रोटॉन का है 0.286 upon root V of angstrom. अच्छा ड्यूट्रॉन का क्या है सर? जिसमें दो, जिसमें दो क्या होता है सर, जिसमें दो प्रोटॉन्स होते हैं, वन एच टू होता है, वन एच टू होता है ना ड्यूट्रॉन से, एक प्रोटॉन एक न्यूट्रॉन होता है, वन एच टू में एक प्रोटॉन एक न्यूट्रॉन होता है। चलो भैया ड्यूट्रॉन होता है तो जीरो पॉइंट क्या होता है, 202 divided by root V angstrom होता है। अच्छा सर अल्फा पार्टिकल होता है तो 0.101 upon root V into, upon root V into angstrom होता है। ये सारे फॉर्मूले हमने पढ़ लिए हैं। इसके साथ एक और फॉर्मूला हमारे ध्यान में आ गया है, उसको भी हम बता देते हैं, जरा सुनिएगा। कितने लोग ये फॉर्मूला पढ़े हैं कि काइनेटिक एनर्जी ऑफ मॉलिक्यूल। देखिए भैया कितने लोग काइनेटिक एनर्जी ऑफ मॉलिक्यूल का फॉर्मूला पढ़े हैं, F by two K T, where F is degree of freedom. अरे पढ़े हो क्या, अरे पढ़े हो क्या, अरे पढ़े हो तो जरा मुझे कमेंट बॉक्स में, कमेंट बॉक्स में थोड़ा दिल थोड़ा आग लगा के बरसा देना भैया, और बता देना भैया क्या एफ क्या है सर? एफ अपने पास डिग्री ऑफ फ्रीडम है। अरे पढ़े हो क्या? क्या मैटर वेव लॉन्गिट्यूडनल वेव है? क्या मैटर वेव लॉन्गिट्यूडनल वेव है? Yes sir, yes sir, yes sir, matter wave is a longitudinal wave. ठीक है भैया, हाँ चलो भाई आ जाओ, आ जाओ। पढ़े हैं sir, F by two K T पढ़े हैं। अगर यही मोनो एटॉमिक होता है, देखो अब यही थर्मोडायनामिक्स लिंक करेगा, मोनो एटॉमिक गैस जब होती है तो ये डिग्री ऑफ फ्रीडम 3 हो जाता है। अरे क्लियर है, मोनो एटॉमिक के लिए डिग्री ऑफ फ्रीडम 3 हो जाता है, फिर काइनेटिक एनर्जी को थ्री बाई टू के टी लिख दिया जाता है। लेकिन आप याद रखिएगा, आप याद रखिएगा, आप याद रखिएगा एफ बाई टू के टी मतलब जनरल फॉर्मूला अगर वेवलेंथ का लिखना हो तो lambda equals to H by under root of, under root of क्या है भैया, two M into kinetic energy. Kinetic energy की जगह क्या लिखेंगे sir, F by two K T. अरे 2 से 2 कट जाएगा तो लैम्डा इक्वल्स टू क्या हो जाएगा, H by under root of, H by under root of F.
ठीक है, और यहां पर कितना हो जाएगा three K T, three Boltzmann constant. अरे एम इंटू के क्या होता है, M into K Boltzmann constant हो जाता है क्या, थ्री के टी आ जाता है ना, F by two K T, yes, three by two K T, three by two K T, yes sir. ये एम इंटू के क्या हो जाता है, mass of the substance multiplied by K, mass of the substance multiplied by K, three by two M K T होता है क्या, एम के टी तो नहीं होता है जहां तक मुझे लग रहा है, lambda equals to H by under root of, हाँ ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है। यहां से अपने पास क्या हो जाएगा एफ एम के टी। अरे बोलो क्लियर है क्या, अरे बोलो क्लियर है क्या, यस या नो में जवाब देना, यस या नो में जवाब देना, यस या two M into kinetic energy की जगह हमने क्या लिख दिया, F by two K T. अरे क्लियर है सर। अगर मोनोएटॉमिक की बात करेंगे तो लैम्डा कितना हो जाएगा सर, मोनोएटॉमिक के लिए लैम्डा हो जाएगा H by under root of three M K T. अरे क्लियर है क्या, यस सर। सर अगर मोनो की जगह डाया हो जाएगा तो डाया में क्या हो जाएगा, H by under root of five M K T. अरे clear. Degree of freedom diatomic का कितना होता है सर, डायटोमिक का पांच होता है। यस सर, यस सर, बहुत बढ़िया। अगर ट्राई एटॉमिक की बात करी जाए, ट्राई एटॉमिक की बात करी जाए तो ट्राई एटॉमिक के दो फॉर्मूले होते हैं, एक होता है फाइव एम के टी, ये किसके लिए सर, लीनियर के लिए। अगर लीनियर ट्राई एटॉमिक है तो, अगर नॉन लीनियर ट्राई एटॉमिक है तो लैम्डा कितना हो जाता है, तो लैम्डा हो जाता है sir H by under root of six M into K T. अरे क्लियर है क्या, अरे क्लियर है क्या? नॉन लीनियर का मतलब क्या, NO2, double bond O और एक O, इधर एक लोन पेयर, ये नॉन लीनियर है। लीनियर ट्राई एटॉमिक क्या होता है, CO2। Linear triatomic क्या होता है, C double bond O double bond O, ये लीनियर है। इसका डिग्री ऑफ फ्रीडम पांच होगा, इसका डिग्री ऑफ फ्रीडम कितना होगा सर, इसका डिग्री ऑफ फ्रीडम छह होगा। ये नॉन लीनियर है। बोलो क्रिस्टल क्लियर है तो भैया कमेंट बॉक्स में थोड़ा दिल आग बना दो, थोड़ा बाबा को प्यार बरसा दो, हमारा कहवा भी ठंडा हो गया। चलो भाई बहुत बढ़िया बच्चों, बहुत बढ़िया, क्या बात है यार, क्या बात है, क्या बात है भाई साहब। चलो भैया, चलो भैया आ जाओ। अब देखो, अब ये सवाल हम कर लेते हैं, the kinetic energy of electron alpha particle and, इसको कॉपी कर लेते हैं एक बार, इसको कॉपी कर लेते हैं, फिर इसको मिटा देते हैं। यस सर, कॉपी करके फिर मिटा के फिर साफ सुथरा सवाल बना के तब अपन सॉल्व करेंगे। हाँ भैया चलो देखो, ओहो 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 ओहो, हाँ सही हो गया क्या? हाँ सही हो गया, सही हो गया। देखो कॉपी हुआ कि नहीं, कॉपी हुआ है कि नहीं, कॉपी हुआ है कि नहीं? हाँ हुआ है, हुआ है। इसको उठा के इधर नीचे रख देते हैं। यस सर, चलो सर, चलो सर आ जाओ सर।
देखो अब इसका आंसर बताओ जरा, तो एक मिनट का टाइम है, अब तक तो हमको लग रहा है कि तुम आंसर भी सोच लिए होगे कि क्या आंसर होगा। जल्दी इसका आंसर बता दो तो, जल्दी इसका आंसर बता दो तो, देखे कौन बता पाता है, देखे कौन बता पाता है। सवाल टाइमर के साथ सवाल सॉल्व करेंगे, टाइमर के साथ सवाल सॉल्व करेंगे। यस सर, तभी तो मजा आएगा सर। कहा जा रहा है कि the kinetic energy of electron, alpha particle and proton are given as 4K, 2K and K respectively. The de Broglie wavelength associated with the electron lambda E, alpha particle, lambda P are as follows. अरे बोलो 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 बोलो, अरे बोलो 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 भैया, लैम्डा इज इक्वल टू क्या होता है sir? H by under root of two M into kinetic energy. तो lambda is inversely proportional to under root of mass into kinetic energy. चलो भैया, तो अल्फा पार्टिकल का बात कर लीजिए जरा, तो अल्फा पार्टिकल का बात कर लीजिए तो पहले क्या है, पहले अपने पास इलेक्ट्रॉन है, तो इलेक्ट्रॉन का, इलेक्ट्रॉन का मास कितना है सर? इलेक्ट्रॉन का मास कितना है सर? एम ई। अरे क्लियर है। काइनेटिक एनर्जी भैया हम कह रहे हैं काइनेटिक एनर्जी इसकी कितनी है? काइनेटिक एनर्जी इलेक्ट्रॉन की कितनी है सर? फोर के। अरे कोई फर्क नहीं पड़ता इलेक्ट्रॉन पे तो कोई फर्क ही नहीं पड़ता। क्यों? क्योंकि इसका मास बहुत कम है, तो सबसे ज्यादा वेवलेंथ इलेक्ट्रॉन का होगा, सबसे ज्यादा वेवलेंथ इलेक्ट्रॉन का होगा। अरे भैया अल्फा पार्टिकल और प्रोटॉन का सेम वेवलेंथ होगा क्या? अल्फा पार्टिकल और प्रोटॉन का वेवलेंथ सेम होगा क्या? अरे देखो तो अल्फा पार्टिकल के क्या लिखोगे सर? इसको हम लिखेंगे sir H by under root of two, mass कितना होता है sir? Four M P. Kinetic energy कितनी है अल्फा पार्टिकल की? काइनेटिक एनर्जी कितनी है सर अल्फा पार्टिकल की? टू के है सर। अच्छा सर प्रोटॉन की बात करें तो, प्रोटॉन की बात करें तो sir H by under root of ये कितना है sir? Two into M P into K. अरे कौन सा बड़ा है, कौन सा आंसर सही है? हम कह रहे हैं सी वाला आंसर सही होगा। देखो तो जरा सी वाला आंसर सही होगा, देखो तो जरा सी आंसर सही होगा। क्या बात है, एकदम बहुत बढ़िया भौकाली लोग हो यार तुम लोग, यहां दिख ही जा रहा है हमको क्या सबसे भैया मास ऑफ इलेक्ट्रॉन तो भैया लगभग हजार गुना, दस हजार गुना, लगभग दो तीन हजार गुना एक डिफरेंस होता है, इतना कम होता है। तो भैया इसका तो वेवलेंथ सबसे ज्यादा होगा, ऑब्वियस सी बात है, इलेक्ट्रॉन सबसे ज्यादा हो गया। उसके बाद देखो किसका डिनोमिनेटर छोटा है, जिसका डिनोमिनेटर छोटा है उसका वेवलेंथ ज्यादा होगा। अरे टू एमपी इंटू के है और ये कितना है सर, चार दूना आठ दूना बारह एमपी इंटू के है, तो इसका डिनोमिनेटर छोटा है मतलब बड़ा है, मतलब ये छोटा होगा। अल्फा पार्टिकल सबसे छोटा होगा, प्रोटॉन उससे ज्यादा होगा, तो सी हमारा सही आंसर होगा। दो मिनट के अंदर हमने ये सवाल समझ भी लिया और कर भी लिया, और मुझे लगता है कि आपने एक मिनट में कर लिया होगा। डायरेक्ट फॉर्मूले से नहीं करेंगे, डायरेक्ट फॉर्मूले से नहीं करेंगे, क्योंकि यहां मास अलग अलग है भाई साहब, वोल्टेज की बात नहीं हो रही है, काइनेटिक एनर्जी अलग अलग दे दिया है। रूट वी नॉट वाला फॉर्मूला मत दिमाग में ले आना, गलत हो जाएगा, ठीक है। हाँ चलो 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 आ जाओ, आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल ये देखो, proton electron will have same de Broglie wavelength and the ratio of their momentum is, then the ratio of their momentum is, बोलो ये सवाल कर पाओगे क्या? अब मोमेंटम का रेशियो निकालना है, क्या होगा? Proton and electron will have same de Broglie wavelength, then the ratio of their momentum is. एक मिनट भी नहीं लगना चाहिए इस सवाल को करने में, एक मिनट भी नहीं लगना चाहिए। समझो क्या आंसर होगा, बोलो क्या आंसर होगा, बोलो क्या आंसर होगा। अरे इसमें तुम गड़बड़ दिमाग लगा दिए थे भाई तुम लोग, रूट वी नॉट का फॉर्मूला नहीं यूज करोगे, काइनेटिक एनर्जी अलग अलग है, चार्ज पार्टिकल अलग अलग है। वी नॉट के टर्म में अगर कहता कि हम सबको 10 वोल्ट से एक्सेलरेट कर रहे हैं सारे चार्ज पार्टिकल्स को, बताओ क्या इनका वेवलेंथ का रेशियो होगा, तो अपन ऐसे देखते, लेकिन यहां ऐसे नहीं देखेंगे। क्यों नहीं देखेंगे, क्यों नहीं देखेंगे सर? क्योंकि काइनेटिक एनर्जी अलग अलग दे रखा था। यह सवाल देखिए, कह रहा था ratio of their momentum, lambda equals to क्या होता है सर, एच बाई पी, या पी इक्वल्स टू क्या होता है सर, एच बाई लैम्डा। अब लैम्डा दोनों का अगर सेम है तो मोमेंटम भी तो सेम होगा, same de Broglie wavelength, lambda दोनों का सेम है तो भैया वन इज टू वन। अरे समझ आया क्या, अरे समझ आया क्या, नहीं आया क्या, बोले समझ आया क्या? यस सर, बहुत बढ़िया सर, डी आंसर है, डी आंसर है, बहुत सही। ये सवाल देखो, ये सवाल देखो, the de Broglie wavelength of molecule in a gas at room temperature is 300 kelvin is lambda 1। If the temperature of the gas is increased to 600 kelvin, then the de Broglie wavelength of the same gas molecule becomes, same gas molecule becomes. अच्छा अच्छा सर, लोग क्या कहते हैं sir, lambda equals to formula लगा दो h by under root of three m into K T. हम कह रहे हैं कि अगर आपने ये लगाया तो आपने फिजिक्स के हिसाब से गलती करी है, क्योंकि यहां पर गैस मॉलिक्यूल को बिल्कुल भी नहीं कह रहा है कि ये मोनोएटॉमिक है, डाइएटॉमिक है, ट्राइएटॉमिक है। तो ऐसी सिचुएशन में हम लैम्डा का फॉर्मूला लगाते हैं h by under root of F M K T. अरे क्लियर है, अरे क्लियर है, अरे क्लियर है। अब जैसे मैं रेशियो पूछ लेता, एक कह देता मेरे पास एक ऑक्सीजन गैस है और एक मेरे पास नाइट्रस नाइट्रोजन ऑक्साइड या नाइट्रस ऑक्साइड NO2 जो होता है, नाइट्रिक ऑक्साइड होता है NO2, यही तो होता है, नाइट्रिक और नाइट्रस होता है ना, NO2 NO3, ऐसे कुछ डिफरेंस होता है, पता नहीं मुझे नहीं पता ज्यादा, होता होगा कुछ। चलो भैया, ओके भैया, ओके भैया, ओके भैया, बहुत बढ़िया बच्चों, वेरी गुड, क्या बात है, बहुत सही जा रहे हो तुम लोग। इसका आंसर बता दो जरा, तो इसका आंसर बता दो जरा, तो देखिए कौन कौन कर पाता है, कौन कौन कर पाता है सर। गैस सेम है, एफ सेम है, एम सेम है, के सेम है, बस क्या बदल रहा है sir, T. Lambda is inversely proportional to T, तो lambda one upon lambda two equals to under root of T two upon T one. अरे क्या खास बात है यार। तो लैम्डा वन, लैम्डा कितना है सर, लैम्डा वन तीन सौ केल्विन पे है, ये अपने पास लैम्डा टू है, ये अपने पास टी टू कितना है सर, छह सौ डिवाइडेड बाई तीन सौ।
तीन दूना छह, तो लैम्डा टू की वैल्यू कितनी? लैम्डा टू की वैल्यू कितनी सर? लैम्डा टू की वैल्यू कितनी? लैम्डा टू की वैल्यू कितनी? लैम्डा टू की वैल्यू कितनी? जल्दी बोलो, लैम्डा टू की वैल्यू कितनी sir? Lambda two equals to lambda one by root two ना, तीन दूना छह, lambda two equals to lambda one by root two, lambda one by root two, D will be the right answer. गलत गलत कैलकुलेशन करते हो यार तुम लोग, ऐसे करोगे तो कैसे बात बनेगा? ऐसे करोगे हैं, थोड़ा ध्यान से करा करो यार। ये दो हुआ ना तो लैम्डा टू इधर जाएगा तो रूट टू इधर आएगा ना यार, तो lambda one by root two, D answer सही होगा ना भाई। समझ रहे हो कि नहीं समझ रहे हो? 600 केल्विन पे पूछा जा रहा है de Broglie wavelength of the same molecule. गलती कर देते हो यार, छोटी छोटी कैलकुलेशन एरर कर देते हो, दूर भाग जाते हो सवालों से। कैसे निकलेगा ये देखो, the ratio of de Broglie wavelength of the proton and electron having same kinetic energy हम नहीं बताएंगे, होमवर्क है, खुद से सॉल्व करना, खुद से सॉल्व करना, खुद से सॉल्व करना। ये सवाल देखो ये क्या कह रहा, हाँ ये सवाल अपन कराएगा। ये सवाल देखो बहुत ध्यान से सुनना, कह रहा nucleus of mass m at rest splits into two part having mass m dash by 3 and 2m dash by 3. M dash is less than m. The ratio of de Broglie wavelength of two parts will be, the ratio of de Broglie wavelength of two parts will be, दोनों पार्ट्स का जो रेशियो होगा डी ब्रॉगली वेवलेंथ का कितना होगा? इजी वाला क्वेश्चन है सर, मजा नहीं आ रहा है। मजा आ रहा है कि मजा नहीं आ रहा है? क्या कह रहे हो भैया आनंद मित्रा? अभी मजा आएगा भाई, धीरे धीरे लेवल बढ़ेगा ना, पहले थोड़ा आसान सवाल कर लो, थोड़ा कॉन्फिडेंस बढ़ा लो, अभी अच्छे सवाल भी हैं आने वाले हैं। इसका आंसर करके बताओ, the ratio of de Broglie wavelength of the two parts will be, दो पार्ट्स में स्प्लिट हो गया, एक एम डैश बाई थ्री, एक two m dash by three. कहा जा रहा है कि एम डैश की वैल्यू एम से छोटी है, the ratio of de Broglie wavelength of two particles will be, दो पार्टिकल्स का वेवलेंथ क्या होगा, दो पार्टिकल्स का वेवलेंथ क्या होगा? समझो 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 भैया, ये न्यूक्लियस रेस्ट में था। अच्छा सर, न्यूक्लियस रेस्ट में था, इनिशियल मोमेंटम कितना था? जीरो। टूट के दो अलग अलग न्यूक्लियस बने, फाइनल मोमेंटम भी क्या होगा? अगर इनिशियल मोमेंटम जीरो था तो फाइनल मोमेंटम भी क्या होगा? जीरो होगा। अरे सर जीरो होगा, सर जीरो होगा, सर इधर कितना sir? M dash by three, मान लीजिए ये गया we one रफ्तार से, और ये कितना sir? Two m dash by three, मान लीजिए ये गया we to रफ्तार से। अरे क्लियर है, अरे क्लियर है, P initial equals to P final भाइयों, P equal P initial equals to P final, दोनों का मोमेंटम, जितना मोमेंटम इसका होगा उतना ही मोमेंटम इसका होगा, और एक दूसरे के ऑपोजिट डायरेक्शन में भाग रहे हैं। समझ रहे हो? मैं तो, मैं तो कह रहा हूं कि इसमें गणित ही मत लगाओ, सिंपल साधारण आंसर। अगर इसका मोमेंटम इधर, इसका मोमेंटम इधर, दोनों का मोमेंटम बराबर होगा तभी तो फाइनल मोमेंटम जीरो होगा, क्योंकि एक का पॉजिटिव और एक का नेगेटिव। और अगर ऐसा है दोनों का मोमेंटम बराबर है तो सही आंसर क्या हो जाएगा सर? वन is to one. बोलो समझ आया क्या?
अरे बोलो समझ आया क्या? The ratio of their de Broglie wavelength of the two parts will be lambda equals to क्या होता है? छोटे छोटे सवाल हैं जो बहुत परेशान करते हैं। H by P, H by P, अरे समझ रहे हो क्या? अरे समझ रहे हो क्या? तब जाके आंसर आएगा भाई। रेस्ट पे रखा था, इनिशियल रफ्तार जीरो है, फाइनली भी पूरे सिस्टम की रफ्तार कितनी रहेगी? जीरो रहेगी। अरे क्लियर है? अरे क्लियर है? बोलो बोलो, समझ आ रहा है तो बोलेंगे भैया भारत माता की जय। बोले बच्चा, बोले बच्चा, जल्दी बोलो। हाँ सर, सर आप तो मामा हो। हाँ भैया, कहाँ हो विराट कोहली? चलो आ जाओ, आ जाओ, आ जाओ, आ जाओ, आ जाओ भैया, आ जाओ मित्र, आ जाओ, कहानी को आगे लेके चलते हैं। इधर सवाल देखो, ये सवाल देखो आप, बढ़िया बढ़िया, धीरे धीरे सवाल आगे बढ़ता जा रहा है। An electron with an initial velocity v equals to v naught of i cap, v naught is greater than 0, is moving in electric field E equals to minus E naught of I cap, where E naught is greater than 0, where E naught is constant. If at t equals to 0, de Broglie's wavelength is lambda naught h by mv naught, then the de Broglie wavelength after the time t is given by t time बाद de Broglie wavelength कितना होगा? T time बाद डी ब्रॉगली वेवलेंथ कितना होगा? तो हम पहले क्वेश्चन को प्लॉट करते हैं, हम क्वेश्चन आपको समझाते हैं और उम्मीद करते हैं कि आप इसका आंसर निकाल के बताएंगे, और निकाल देंगे तो हम आपके लिए कहेंगे भारत माता की जय। ठीक है, चलो भैया, क्या है भैया? कहा जा रहा है इलेक्ट्रिक फील्ड इधर जा रही है। अरे भाई बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, माइनस एक्स एक्सिस में। और भैया चार्ज पार्टिकल क्या है? An electron negative charge particle है। ओ भैया इलेक्ट्रॉन नेगेटिव चार्ज पार्टिकल है, ऑब्वियस सी बात है, इसकी रफ्तार यहां पर होगी v naught at t equals to zero, समय शून्य पर, समय शून्य पर ये कहीं ए पॉइंट पर है, t इक्वल्स टू जीरो पर। ठीक है भैया, t इक्वल्स टू जीरो पे इसकी रफ्तार कितनी है सर? t इक्वल्स टू जीरो पे इसकी रफ्तार है v naught. If at time t equals to zero de Broglie wavelength, इस समय इसकी जो वेवलेंथ है वो कितनी है? Lambda naught, that is h by m v naught. Then its de Broglie wavelength after time t is, t time बाद इसकी डी ब्रॉगली वेवलेंथ क्या हो जाएगी? तो हम कह रहे हैं, हम कह रहे हैं टी टाइम बाद इसकी रफ्तार अगर हमको किसी तरह से पता चल जाती तो टी टाइम बाद जो वेवलेंथ होता, टी टाइम बाद, टी टाइम बाद जो वेवलेंथ होता सर वो एच बाई एम वी के बराबर हो जाता। तो बोलो टी टाइम बाद इसकी रफ्तार क्या होगी सर? टी टाइम बाद इसकी रफ्तार क्या होगी सर? ये टाइगर आपके साथ रहेगा पूरे लेक्चर तक। बहुत बढ़िया, बहुत अच्छी बात है, हमारे लिए तो बहुत बढ़िया है, आपके लिए भी बढ़िया रहेगा। ठीक है, चलो भाई, चलो भाई, बहुत बढ़िया, आ जाओ। We are with you till the end. Raunak Lunia कह रहे हैं, नाम लिख ले रहे बेटा, रुको नाम लिख ले रहे हैं, अब पूछेंगे लास्ट में, पूछेंगे लास्ट में। रौनक, रौनक लूनिया लास्ट तक रुकेंगे भैया। और कौन लास्ट तक रुक रहा है? सबका नाम नोट करेंगे हम, सबसे पूछेंगे लास्ट में, देखे कितने लोग जागते हैं। चलो भैया आ जाओ, देखे कौन कौन अपना नाम लिखवा रहा है लास्ट तक रुकने में।
गिरिनाथ कह रहे हैं सर मेरा भी लिख लो। अच्छा बेटा रुको जरा, तुम लोग का नाम लिख लेते हैं, आओ अभी दिखाते हैं। ठीक है, हाँ चलो भैया, किसका किसका नाम लिखना है? आकाश सोनी, हाँ भैया चलो धीरे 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 लिखो, धीरे धीरे टाइप करो, धीरे धीरे टाइप करो, सबका नाम लिखते हैं भैया। चलो नाम लिखते हैं, आओ पहले कौन है भैया? आहा सर राइट कृष्णा आल्सो, क्या बात है। रुको रुको रुको, धीरे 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 धीरे। पहले नंबर पे है रौनक लूनिया, ठीक है भैया रौनक जी हैं। और कौन है, और कौन है, और कौन है भैया? कनिष्क जी हैं। और भैया, और भैया बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। प्रियांशु मीना भी है क्या? गिरिनाथ जी हैं, ओके सर गिरिनाथ जी भी हैं। अच्छा सर आनंद मित्र भी हैं, बहुत बढ़िया, वेरी गुड वेरी गुड। रुको आप, हाँ बहुत अच्छा, रुको जरा हम वीडियो बना लें। क्या बात है, क्या बात है, चलो बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया, वेरी गुड वेरी गुड। चलो भैया अनुज दीक्षित बहुत बढ़िया, मैं भी, मैं भी बहुत बढ़िया, क्या बात है क्या बात है क्या बात है क्या बात है। चलो वीडियो रिकॉर्ड हो गया है, ठीक है, सबूत के नाम पे है, ठीक। वैसे हम कर भी क्या लेंगे, सोच रहे होगे तुम लोग, नहीं भी रहेंगे तो क्या उखाड़ लोगे, कौन सा हमको जानते हो, कौन सा हमारे घर के मास्टर हो कि मार दोगे, कोचिंग में आएंगे तो भैया फोड़ दोगे, नहीं रुके तो। तो अपनी अपनी ईमानदारी है भैया। चलो भैया ज्योतिरादित्य लिख ले भैया, आ जाओ आ जाओ, मैं भी रहूंगा गुरुजी। चलो ठीक है, चलो ठीक है, बहुत अच्छा, वेरी गुड सर। तो lambda equals to H by M V हो जाता, लेकिन जब हमको इस जगह पर टी टाइम बाद रफ्तार पता चल जाती। देखो जरा, तो सर आज तो पूरी रात मैराथन लेकर एक नया रिकॉर्ड बना दो। हम तो बना ही देते, लेकिन क्या करें, सिलेबस ही इतना कम है यार, छोटा पड़ जाता है साला, खत्म हो जाएगा अभी जल्दी। क्या बताएं, हम तो रिकॉर्ड ही बना दें, हम पढ़ाएंगे 24 घंटा, चिंता मत करो। JEE mains के पहले एक दिन पढ़ाएंगे 24 घंटा, ठीक है, पूरा 24 घंटा अकेले पढ़ाएंगे खड़े होकर, ठीक है। यहीं शुरू करेंगे और यहीं खत्म करेंगे पार्ले बिस्कुट के साथ। 24 घंटे में पूरी फिजिक्स पढ़ा देंगे, पूरी physics in 24 hours for JEE mains, quick revision, ठीक है। चलो भाई आ जाओ, देखो लैम्डा इक्वल्स टू सर क्या है, सर लैम्डा इक्वल्स टू अपने पास है सर एच बाई एम वी। अब हमको ये वी पता करना है सर, ये चार्ज पार्टिकल है, इसका मास एम है, आगे भाग रहा है, इलेक्ट्रिक फील्ड इसको एक्सेलरेट करेगा, कितना एक्सेलरेशन देगा सर, चार्ज ई है, अरे बात समझ आ रही है, इलेक्ट्रिक फील्ड ई है, मास कितना है सर, मास इसका एम है, तो E by M, E by M. तो फाइनल रफ्तार कितने लोगों को ये क्लियर है कि मैं लिख दूं एच बाई एम, इनिशियल रफ्तार we not थी, v equals to U plus A T होता है, तो फाइनल रफ्तार u प्लस ए टी, तो E E by M into T. अरे क्लियर है, अरे क्लियर है भैया, लिख सकते हैं क्या E by M into T? अरे बोलो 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 बोलो, लिख सकते हैं, लिख सकते हैं। अल्फा इक्वल्स टू कितना, हाँ भाई अल्फा ए इक्वल्स टू तो अपने पास एक्सेलरेशन तो ई बाई एम हो जाएगा। हाँ ठीक है सर, लिख लो सर, लिख लो सर, लिख लो सर। अब हम कह रहे हैं, अब हम कह रहे हैं एक काम करिए, एक काम करिए, एक काम करिए सर, क्या काम करें सर, क्या काम करें सर, क्या काम करें सर, बताइए इसका क्या आंसर होगा, बताइए इसका क्या आंसर होगा। एक्सेलरेशन इसका कितना होगा, कितने एक्सेलरेशन से इसको एक्सेलरेट किया जाएगा। अच्छा ये देखो, ये एम वी रखेंगे, एम अंदर मल्टीप्लाई कर लो या एम को बाहर कर लो, एम को बाहर कर लो, वी नॉट को बाहर कर लेते हैं। चलो देखो, अब जब हम इसको फर्दर सॉल्व करेंगे, ये सबको क्लियर है ना कि कैसे लिखा है, v equals to U plus A T से ले आए भैया। U कितना है सर वी नॉट, ए कितना है sir E by M, time कितना है सर टी। अब यहां से वी नॉट बाहर कर लो, वी नॉट बाहर करने का फायदा होगा h by M V naught, तो कितना मिलेगा one plus E by M into E by M into V naught into T. और m by V H M H by M V naught को लैम्डा नॉट लिख सकते हो, तो lambda equals to lambda naught upon one plus E E by M V naught into T. अरे क्लियर है सर, डी आंसर सही हो जाएगा, डी आंसर सही हो जाएगा। इसको अच्छे सवालों में गिना जाता है, बी आंसर नहीं सही होगा बेटा, डी आंसर सही होगा, बी आंसर गलत हो जाएगा, डी आंसर सही होगा। ऐसे पढ़ोगे, ऐसे पढ़ोगे तो कैसे बात बनेगा, ठीक है। कृष्णा जी कह रहे हैं sir please repeat this question. अरे भाई, अरे भाई लो हम पूरा फिर से सॉल्व करते हैं, दिल पे ले लेते हो यार तुम लोग, ऐसे इतनी आसान आसान चीजें दोबारा करवाओगे तो कैसे बात बनेगा। हम कह रहे हैं तुम सिंपल सी बात समझो ना, इलेक्ट्रिक फील्ड किधर था सर, इधर था। जो हमारा इलेक्ट्रॉन था सर वो इधर जा रहा था। इनिशियली इसकी रफ्तार कितनी थी सर, इनिशियली इसकी रफ्तार वी नॉट थी, टी टाइम बाद इसकी रफ्तार कुछ वी हो जाएगी। तो जब इसकी रफ्तार है टी इक्वल्स टू जीरो कितनी थी, v equals to V naught था, तो इसका wavelength lambda naught equals to लिखा था h by m V naught. T time बाद इसकी रफ्तार v हो गई, ये v कितना होगा सर, ये v जो होगा वो u प्लस ए टी के बराबर होगा। U कितना है सर, v नॉट. एक्सेलरेशन कितना होता है, इलेक्ट्रिक फील्ड QE फोर्स लगाएगी ना, इलेक्ट्रिक फील्ड QE फोर्स लगाएगी तो तुम क्या लिखोगे sir, E by M into T. अरे क्लियर है, E by M into T. अरे एक्सेलरेशन पता होना चाहिए कि F इक्वल्स टू कितना होता है सर, चार्ज पार्टिकल इलेक्ट्रॉन है, E into E, mass into acceleration that is E into E, तो acceleration equals to E by M हो गया, acceleration equals to E by M हो गया। लो भैया, तो हमारे पास जो लैम्डा होगा वो कितना हो जाएगा, वो हो जाएगा एच बाई एम वी। तो वी की जगह हम क्या लिख लेंगे, V naught plus E by M into T. अब वी नॉट को बाहर कर लिया तो कितना हो गया sir, h by M V naught one plus E E by M into V into T. और h by M V naught को हम लैम्डा नॉट लिख सकते हैं, तो लैम्डा इक्वल्स टू हो जाएगा lambda naught upon one plus E by M into V naught into T. अरे क्लियर है, तो E by lambda upon one plus E by T, E by M V naught into T, तो डी हमारा सही आंसर हो जाएगा। अब देखो इनको कह रहा है ड्रिफ्ट वेलोसिटी जैसा, हाँ वही ड्रिफ्ट वेलोसिटी जैसा कॉन्सेप्ट है, लेकिन ड्रिफ्ट वेलोसिटी नहीं है, दोनों अलग अलग चीजें हैं, ठीक है। चलो आ जाओ यहां, आगे बढ़ो, आगे बढ़ो भैया, आगे बढ़ो भैया, आगे बढ़ो, आगे की कहानी लेकर चलो। अगला सवाल देखो, अगला सवाल देखो, हम नहीं कराएंगे, हम नहीं कराएंगे, मुझे लगता है ये तो तुम खुद से कर लोगे बिना पेन चलाए। The equation lambda equals to 1.227 upon x can be used to find the de Broglie wavelength of an electron. In this equation x stands for, बोले एक्स किसके लिए स्टैंड कर रहा है, बोल एक्स किसके लिए स्टैंड कर रहा है? ये डी दिख नहीं दिख नहीं रहा होगा तो मैं लिख दे रहा हूं यहां पे अंडर रूट ऑफ we. बोल जरा तो इसका क्या आंसर होगा भाई? ओल्ड ओल्ड पैटर्न के हिसाब से क्यों पढ़ाऊंगा यार, नए पैटर्न के हिसाब से पढ़ा रहा हूं, पूरा नया सिखा के जाऊंगा यार। तुम ओल्ड पैटर्न के चक्कर में कहां पड़े हुए हो, कहां पड़े हुए भैया? नया पढ़ाएंगे, नया सिखाएंगे। D will be the right answer. देख रहे हो 28 जुलाई 2022 का सवाल है यार, और जिसको पता ही नहीं होगा, जिसने कभी ये सब चीजें ध्यान से देखी नहीं होगी, वो कहां कर पाएगा। अब ये सवाल एकदम सिंपल वही क्वेश्चन है, होमवर्क है, वेवलेंथ वाला है, अपना आराम से अरेंज करिएगा, कैलकुलेट करिएगा और आंसर निकालिएगा। हाँ, ये सवाल हमारे करने वाला सवाल है। देखो बहुत छोटा सा क्वेश्चन है, बहुत छोटा सा क्वेश्चन है, लेकिन बहुत अच्छा क्वेश्चन है। इस क्वेश्चन का आंसर देखो कौन करता है। टाइमर टाइमर चला देते हैं और अपन इसको साथ में पढ़ते हैं और सॉल्व करते हैं। देखो बहुत अच्छा क्वेश्चन है, क्या कह रहा है? An electron with speed v and a photon with speed c have the same de Broglie wavelength. Electron जिसका स्पीड v है इसका वेवलेंथ और भैया फोटोन जिसका स्पीड c है उसका वेवलेंथ दोनों बराबर है। If the kinetic energy and momentum of electrons are EE and PE, ठीक है, and the photons are EPH and PPH respectively, which of the following is correct? E upon EPH, E upon EPH, P upon P, PPH, P upon PPH equals to V by 2C. समझो, ध्यान से सुनना, ध्यान से सुनना। यहां क्या कह रहा है? An electron with speed v and a photon with speed c with have the same de Broglie wavelength. अगर दोनों का डी ब्रॉगली वेवलेंथ सेम है, lambda equals to h by p होता है, तो मैं ये कहूंगा कि मोमेंटम ऑफ इलेक्ट्रॉन और मोमेंटम ऑफ फोटॉन दोनों बराबर होंगे। बोलो बात समझ आ रही है क्या? मोमेंटम ऑफ इलेक्ट्रॉन और मोमेंटम ऑफ फोटॉन दोनों बराबर होंगे। अगर बराबर होंगे तो सर ये आंसर तो नहीं होगा और ये आंसर भी तो नहीं होगा, ये दोनों चीजें तो गलत हो गई। अगर डी ब्रॉगली वेवलेंथ सेम है तो मतलब दोनों का मोमेंटम सेम है, मतलब बी सी और डी तो नहीं होगा। अब बचा बी और ए और बी, तो अब इसके लिए हमको एनर्जी लिखना पड़ेगा। सर एनर्जी ऑफ इलेक्ट्रॉन क्या लिखेंगे? सर एनर्जी ऑफ इलेक्ट्रॉन लिखेंगे P square by momentum of electron divided by two m mass of electron. अच्छा एनर्जी ऑफ फोटॉन क्या लिखेंगे? सर एनर्जी ऑफ फोटॉन तो लिखेंगे, अरे भैया एच सी बाई लैम्डा, अरे H C by lambda, energy of photon H C by lambda. और एच बाई लैम्डा को हम क्या लिख सकते हैं? एच बाई लैम्डा को हम क्या लिख सकते हैं जरा देखो तो। एनर्जी ऑफ फोटॉन की जब बात करोगे तो एच बाई लैम्डा को तुम लिख सकते हो पी इंटू सी। ये पी किसका? सर फोटॉन का। ये हमारे पास इक्वेशन ए हो गया, ये हमारे पास इक्वेशन बी हो गया। दोनों इक्वेशन को हमने डिवाइड करना है, दोनों इक्वेशन को हमने डिवाइड करना है, तो क्या मिलेगा सर? ई अपॉन ईपीएच। देखो अब मैं जब डिवाइड करूंगा तो मैं क्या लिखूंगा सर? मैं लिखूंगा PE square divided by two M E.
divided by two M E. अच्छा सर, अच्छा सर, यहां पर क्या है? Momentum of photon into momentum of photon into C. तो मैं यहां पर अगर तुम बुरा ना मानो तो ऐसे लिख सकता हूं, momentum of photon into C, और इससे मैं ये स्क्वायर काट रहा हूं क्योंकि पी और पीपीएच दोनों बराबर है, पीई और पीपीएच दोनों बराबर है तो काट दिया। तो energy of electron upon energy of photon, energy of electron upon energy of photon, that is PE upon two M E into C. तो पीई कितना है sir? PE sir ME into V divided by two ME into C, ME से एमई कट जाएगा और ये V by two C answer हो जाएगा और सही आंसर भी हो जाएगा। और मैं इस क्वेश्चन को टफ क्वेश्चन की कैटेगरी में रखता हूं। It is not an easy question for the student who is just going to attempt JEE Mains exam. अरे समझ आ रहा है क्या? अगर आप JEE mains का एग्जाम देने जा रहे हो, अगर आप JEE mains का एग्जाम देने जा रहे हो तो आपके लिए ये सवाल कठिन है। हाँ बहुत बढ़िया सर, अप्रोच कैसे रखेंगे प्लीज रिपीट, अप्रोच कैसे रखेंगे प्लीज रिपीट। लो टाइमर बंद कर देते हैं और इसको मैं अप्रोच करने का तरीका बताता हूं तुमको। देखो देखो भाई, देखो भाई, देखो भाई, देखो भाई, देखो भाई, देखो भाई, पहली बात तो हमें कितने लोगों को यह बात दिल से क्लियर हो गई जो मैंने पहले ऊपर वाली स्टेटमेंट लिखी है। जब मैंने ये ऊपर वाली स्टेटमेंट लिखी है तो कितने लोगों को यह बात दिल से क्लियर हो गई? अगर दिल से क्लियर हो गई तो कमेंट बॉक्स में थोड़ा दिल बनाना, थोड़ा आग लगाना, मुझे पता चलना चाहिए कि जो मैं बताना चाह रहा हूं वो मेरे मित्रों तक, मेरे प्यारे बच्चों तक पहुंच रहा है। अरे बोल भाई। अब उसके बाद सोचो, अब उसके बाद सोचो, एनर्जी की जब आप बात कर रहे हो, एनर्जी की जब आप बात कर रहे हो किसके? इलेक्ट्रॉन्स और फोटॉन्स के। तो एनर्जी की जब हम बात कर रहे हैं, एनर्जी ऑफ इलेक्ट्रॉन की बात कर रहे हैं, भैया कोई दूसरा चार्ज पार्टिकल नहीं है, तो इलेक्ट्रॉन के पास बस उसकी काइनेटिक एनर्जी होगी। भैया जब हमने फोटॉन का रेशियो देखा तो हमारा सी और डी ऑप्शन तो तुरंत गलत हो गया। अब जब एनर्जी पर बात आई तो हमने क्या कहा, हमने कहा कि मोमेंटम ऑफ इलेक्ट्रॉन का square divided by twice of mass of electron. और जब फोटॉन की बात आई तो हमने कहा मोमेंटम ऑफ फोटॉन कैसे, एच सी बाई लैम्डा, क्योंकि दोनों का मोमेंटम बराबर है तो कटेगा, बराबर है तो कटेगा, तो मुझे मोमेंटम एसोसिएट करना है, मतलब मुझे फॉर्मूला मोमेंटम के टर्म में लिखना है। तो हमने कहा लिख देते हैं, इसको हम लिख देते हैं momentum of photon multiplied by C, H by lambda को पी लिख दिया। अब इक्वेशन ए और इक्वेशन बी दोनों को डिवाइड कर दिया, बस खत्म बात। इक्वेशन ए और इक्वेशन बी दोनों को डिवाइड कर दिया, तो जब दोनों को डिवाइड किया तो E by E P H, देखना ई बाई ई पी एच ये किसके बराबर आया, ये किसके बराबर आया सर, ये बराबर आया P square divided by two M E. और भाई ये किसके बराबर आया sir, P of photon multiplied by C, और इससे ये स्क्वायर कट जाएगा क्योंकि दोनों बराबर हैं। और जैसे ही ये कटेगा, ध्यान से देखना, मोमेंटम को तुम क्या लिखोगे, mass of electron into V. क्यों sir, electron with speed V, mass of electron into V, two M E into C, M E से एम ई कट गया और ये we by two सी हो गया। और हमारे पास सही आंसर कौन सा हो गया, सर बी हमारा सही आंसर हो गया। अरे समझ आया तो बोल भाई कमेंट बॉक्स में थोड़ा, भारत माता की जय। अरे ठीक है सर, एनर्जी ऑफ इलेक्ट्रॉन वाला फॉर्मूला कहां पर पढ़ाया, कहां पर पढ़ते हैं? अरे अभी तो पढ़े हैं भैया। अरे भाई, अरे भाई, अरे भाई, अभी काइनेटिक एनर्जी पढ़ा रहे थे तो फॉर्मूला बताए थे one upon two M V square, ऊपर नीचे एम से मल्टीप्लाई कर दिया P square by two M. अरे वर्क एनर्जी चैप्टर में भी पढ़ा होगा यार, कहीं पढ़ो चाहे ना पढ़ो, Newton's laws of motion work energy में तो ये पढ़ने को मिल ही जाता है, ठीक है। हाँ हाँ हाँ, बहुत बढ़िया रौनक लूनिया, चल भाई बहुत बढ़िया। हाँ टू साइड पहले ही लिखा है, चल भाई कोई बात नहीं, सो रहे हैं। देखो ये भी एक अच्छा क्वेश्चन है, ये भी एक अच्छा क्वेश्चन है, बहुत बढ़िया क्वेश्चन है ये भी। क्या कह रहा है कि the de Broglie wavelength of a particle having kinetic energy is lambda, how much extra energy must be given to this particle so that its de Broglie wavelength reduces to 75% of the initial value. 75% of the initial value, कितनी और एक्स्ट्रा एनर्जी दे, एनर्जी दे दी जाए कि वो अपनी इनिशियल वैल्यू का 75% हो जाए। बोलो देखे कौन आंसर कर पाता है इसका, देखे कौन आंसर कर पाता है इसका। चलो देखो जरा शुरू करो तो देखो अप्रोच कौन कर पाता है इस क्वेश्चन को। इस क्वेश्चन को देखो मैं कौन अप्रोच कर पाता है। चलो एक मिनट का समय है, एक से डेढ़ मिनट का समय है, चलो अप्रोच करो भाई। चलो देखे जरा इसका आंसर कौन कर पाता है। फटाक से शुरू हो जाओ तो, फटाक से शुरू हो जाओ तो बेटा जी। चलो भाई जल्दी जल्दी जल्दी, एकदम वैसे करंट इलेक्ट्रिसिटी के चेंज इन लेंथ वाले क्वेश्चन जैसा सवाल, हाँ उसी तरह के क्वेश्चन हैं, इस तरह के परसेंटेज और रेशियो वाले सवाल jee mains बहुत पूछता है, बहुत पूछता है। इसका आंसर बताओ जरा, कैसे निकालोगे देखो तो, कैसे निकालोगे देखो तो। सी आंसर आ रहा है sixteen by nine, sixteen by nine. अच्छा ओके ओके, क्या कहा जा रहा है? चलो एक मिनट दो सेकंड हो गया, अब हम इसको लगाते हैं। देखो भैया कहा जा रहा है de Broglie wavelength reduces to 75% of the, how much extra energy must be given, कितना एक्स्ट्रा एनर्जी देना पड़ेगा, कितना एक्स्ट्रा एनर्जी देना पड़ेगा। चलो देखो क्या करोगे sir, E equals to energy दे रखा है सर, लैम्डा और वेवलेंथ, लैम्डा और एनर्जी के बीच में क्या रिलेशन होता है? The de Broglie wavelength of a particle having kinetic energy is, तो हम जानते हैं कि लैम्डा जो होता है ना बेटा, lambda inversely proportional to E के होता है अंडर रूट में, तो lambda one upon lambda two क्या हो जाएगा sir, under root of E two upon E one हो जाएगा। अच्छा सर, क्या हो गया भैया? कहा जा रहा how much extra energy must be given so that the to the particle so that the de Broglie wavelength reduces to 75% of initial value. अच्छा सर, लैम्डा वन को अगर हम लैम्डा टू मान लें तो लैम्डा टू को हम क्या लिख सकते हैं सर? लैम्डा टू को हम लिख सकते हैं थ्री बाई फोर। लैम्डा टू को लिख सकते हैं थ्री बाई फोर, लैम्डा वन इससे ये कट जाएगा, that is equal to E two upon E one. बोलो क्लैरिटी है? अरे बोलो क्लैरिटी है। पचहत्तर परसेंट घट गया, मतलब कितना हो गया? Three by four times lambda one का हो गया। तो अगर हम यहां से देखें E two upon E one, सोचना E two upon E one कितना आ जाएगा? E two upon E one कितना आ जाएगा सर? ये अपने पास आ जाएगा चार चौक को सोलह, सोलह बटे नौ, तो ई टू इक्वल्स टू कितना हो जाएगा? Sixteen by nine E one, sixteen by nine E one. सही आंसर कौन सा है सर? सी। लेकिन अगर आपने ये सी आंसर किया है तो ये आंसर गलत है। ऐसे आप इतना मेहनत करोगे, पूरा फिजिक्स निकाल ले जाओगे, उसके बाद गणित में जाके फंस जाओगे। अरे सवाल को ध्यान से सुनो तो कह क्या रहा है? कह रहा how much extra energy must be given to the particle, कितना एक्स्ट्रा एनर्जी देना पड़ेगा। एक्स्ट्रा एनर्जी, फाइनल एनर्जी हो गया sixteen by nine times of E one, तो कितना डेल्टा ई कितना देना पड़ेगा? अरे समझ रहे हो, वो क्या हो जाएगा सर? Sixteen by nine E one minus E one, या that is E, जो भी मान रहे हो आप उसको। एनर्जी ई लिखा हुआ है, इनिशियल एनर्जी आपके पास ई लिखी हुई है, तो आप इसको sixteen by nine E minus E लिखोगे, समझ रहे हो? तो सोलह में से नौ जाएगा तो कितना बचेगा? सोलह में से नौ जाएगा तो कितना बचेगा? Seven E by nine, seven E by nine answer होगा। बी आंसर सही होगा, ये आंसर गलत होगा। समझ रहे हो कि नहीं? अरे बोलो कितने लोगों को ये बात समझ आई? ये इस वजह से ये क्वेश्चंस आसान नहीं होते हैं, इन क्वेश्चंस में हमसे गलतियां हो जाती हैं। अब सोचो JEE mains का एग्जाम दे रहे हो, तुम एक आंसर निकालते हो और वो आंसर ऑप्शन में मिल जाता है, तो तुम बहुत कॉन्फिडेंस से वो आंसर टिक करके बा-, बाहर निकल जाओगे। लेकिन जब तुम घर पहुंचोगे तब तुमको पता चलेगा कि you had done a blunder, you had done a blunder bro. पूछ रहा है हाउ मच एक्स्ट्रा एनर्जी, समझ रहे हो कि नहीं? समझ रहे हो कि नहीं? चलो आ जाओ, आगे बढ़ो, आ जाओ मेरे प्यारे शेरों, मेरे प्यारे मित्रों। देखो देखो भाई, और तुमको सवाल कराते हैं और तुमको बढ़िया बढ़िया सवाल कराते हैं। देखो भाई, हाँ भाई, हाँ भाई, हाँ भाई, चलो देखो ये एक सवाल है, बहुत प्यारा क्वेश्चन है, बहुत प्यारा क्वेश्चन है। इसके ऊपर के जितने क्वेश्चन है वो सब कर ले जाओगे। मैं चुन चुन के वो क्वेश्चन करा रहा हूं जिसमें नए नए कॉन्सेप्ट लग रहे हैं, ठीक है? कोई बात नहीं, कोई बात नहीं। चलो बच्चों, चलो बहुत बढ़िया, आ जाओ, युद्ध लड़ते हैं। जीवन का युद्ध तो अभी शुरू हो रहा है, अभी तगड़े तगड़े क्वेश्चन आ रहे हैं डी ब्रॉगलीज के, ठीक है? देखो कैसे मैकेनिक्स इन्वॉल्व होती है। Two particle move at right angle to each other, Their de Broglie wavelength are lambda one and lambda two respectively. The particle suffers perfectly in elastic collision. The particle suffers perfectly in elastic collision. दोनों particle perfectly in elastic collision suffer करते हैं। The, the de Broglie wavelength lambda of the final particle is given by. जो फाइनल पार्टिकल बनेगा उसका वेवलेंथ कितना होगा, ये आपके पास सवाल है, ये आपके पास सवाल है। तो ये समझो, ये समझना, मेरी बात बहुत अच्छे से समझना, बहुत ही बढ़िया, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है।
कि ये तुम्हारे पास एक एक्स एक्सिस है, ये तुम्हारे पास एक वाई एक्सिस है। देखो भैया, हाँ मेरे प्यारे लाल, समझ आ रही है बात, समझो अच्छे से समझना, क्वेश्चन समझना, बताओ क्वेश्चन समझना, बढ़िया से आंसर करना इसका। देखो क्वेश्चन क्या कह रहा है, बहुत अच्छे से सुनो। कह रहा है two particles moves at right angle to each other, their wavelengths are lambda 1 and lambda 2 respectively. The particle suffers perfectly inelastic collision. जो दोनों पार्टिकल्स है वो परफेक्टली इनइलास्टिक कोलिजन सफर करते हैं। मतलब मैं कह रहा हूं कि एक पार्टिकल इधर है और एक पार्टिकल इधर है, ये इधर से भागता हुआ आ रहा है, एक इधर से भागता हुआ आ रहा है। इस पार्टिकल का मास m1 है और इसकी रफ्तार v1 है। इस पार्टिकल का मास m2 है और रफ्तार कितनी है, v2 है। ये दोनों मान लो यहां टकराते हैं और अगर परफेक्टली इनइलास्टिकली टकराते हैं, मतलब दोनों टकरा कर चिपक जाते हैं, चिपकने के बाद क्या हो जाता है, ये किसी ऐसी रफ्तार से भागते हैं, किसी इस डायरेक्शन में भागते हैं। अब इनका मास कितना हो जाता है, अब इनका मास m1 plus m2 हो जाता है। अरे क्लियर, इनका मास m1 plus m2 हो जाता है और इनकी रफ्तार जो है वो v हो जाती है। अब सवाल कहा गया, अब सवाल कहा गया कि बताइए जब इनकी रफ्तार v हो गई तो फाइनल इनका, फाइनल इनका डी ब्रॉगलीज वेवलेंथ कितना होगा। तो डी ब्रॉगली वेवलेंथ निकालने का सिंपल तरीका क्या होता है, लैम्डा वन जब लिखोगे इस वाले सिचुएशन में तो मास m1 है, वेलोसिटी इसका कितना है v1 है, तो sir h by m1 v1 हो जाएगा, इक्वेशन वन। और जब लैम्डा टू लिखोगे तो ये कितना हो जाएगा sir, h by m two v two हो जाएगा, h by m two v two हो जाएगा। कोई दिक्कत, कोई परेशानी, कोई समस्या नहीं है। अगर हम जो दोनों चीजें लिखे हैं ये समझ आ गया तो कमेंट बॉक्स भर दो भैया, भारत माता की जय। ठीक है, momentum conservation, coefficient of restitution zero, ऐसे लगा सकते हो। लेकिन मैं एक और बात बता रहा हूं कि जिसमें तुम क्या करो, थोड़ा सा अच्छा दिमाग लगाओ तो और आसानी से कर सकते हो। ये इधर से आया, ये इधर से आया, दोनों चिपक गए, दोनों चिपक गए, m1 plus m2 हो गया और ये v रफ्तार से आगे की तरफ चला गया। अगर ये v रफ्तार से आगे की तरफ चला गया तो ये v रफ्तार कितने लोगों को क्लियर हो रहा है, ध्यान से सुनना। ये जो फाइनल रफ्तार होगा, ये जो फाइनल रफ्तार होगा, ये फाइनल रफ्तार कितना होगा सोचो। जब तुम बात करोगे किसका, जब तुम बात करोगे फाइनल लैम्डा का, तो इसको क्या लिखोगे, h by m one plus m two, h by m one plus m two into v, h by m one plus m two into v. अरे बोलो क्लैरिटी आ रही है, बोलो क्लैरिटी आ रही है, यस या नो में जवाब देना। क्या ये तुम्हारे पास फाइनल सिचुएशन हो जाएगी, क्या ये तुम्हारे पास फाइनल सिचुएशन हो जाएगी? यस या नो में जवाब दो, यस या नो में जवाब दो, यस या नो में जवाब दो। सर हाँ सर, फाइनल सिचुएशन तो यही हो जाएगी। अगर फाइनल सिचुएशन ये हो जाएगी, अगर फाइनल सिचुएशन ये हो जाएगी तो हम इस क्वेश्चन में क्या करें कि हमारा आंसर अच्छे से निकल जाए। तो हम कह रहे हैं, हम कह रहे हैं एक काम करो, एक काम करो, ध्यान से देखना, अभी ध्यान से देखना, अच्छे से सुनना इस क्वेश्चन को, बहुत बढ़िया क्वेश्चन है। सर पी इनिशियल कितना था, इनिशियल एक्स एक्सिस में जो इसका मोमेंटम था, सोचो इनिशियल एक्स एक्सिस में मोमेंटम कितना था, कहां गया अपना सवाल? हाँ, इनिशियल एक्स एक्सिस में, एक्स एक्सिस में मोमेंटम कितना था? M two V two. Y axis में मोमेंटम कितना था सर? M one we one. ध्यान से सुनना, तो जब ये टकराया परफेक्टली इनइलास्टिकली, एक इधर आ रहा है और एक इधर आ रहा है, समझ आ रहा है? तो क्या अगर इनइलास्टिकली टकरा रहा है तो इसका मोमेंटम कंजर्व रहेगा? हाँ सर कंजर्व रहेगा, मतलब एक्स एक्सिस के मोमेंटम में कोई चेंज नहीं होगा और वाई एक्सिस के मोमेंटम में भी कोई चेंज नहीं होगा। मतलब ये बॉल का जो फाइनल मोमेंटम एक्स एक्सिस में होगा वो कितना होगा सर? M one we one. और इस बॉल का जो फाइनल मोमेंटम वाई एक्सिस में होगा, सॉरी वाई एक्सिस में होगा एम वन we one, जो एक्स एक्सिस में होगा वो होगा एम टू we to. बोलो कितने लोगों को ये कॉन्सेप्ट तगड़े से समझ आया? कितने लोगों को ये कॉन्सेप्ट तगड़े से समझ आया? यस या नो में जवाब देंगे। हम कह रहे हैं कि ये एम टू we to इससे टकराया, ये M one we one momentum से इधर टकराया और टकरा के M one plus M two into V से इधर गए, और अगर इधर गए इनका मोमेंटम कंजर्व है तो देखो इस मोमेंटम से इस पर कोई फर्क नहीं पड़ेगा और ये इससे इसमें चेंज में कोई फर्क नहीं पड़ेगा। क्यों? क्योंकि एक्स एक्सिस में अगर कोलिजन होगा तो एक्स एक्सिस के मोमेंटम चेंज होंगे, वाई एक्सिस के कोलिजन में वाई एक्सिस के मोमेंटम चेंज होंगे। तो देखो ना, वाई एक्सिस में तो कोई मोशन ही नहीं था, किसी पार्ट, कोई पार्टिकल ही नहीं था, ये पार्टिकल एक्स में आ रहा था, एक्स में कोई पार्टिकल ही नहीं है। अरे बात समझ आ रही है? इसका मोमेंटम एक्स में नहीं है, इसका मोमेंटम वाई में नहीं है, मतलब इसका मोमेंटम एक्स में नहीं चेंज होगा, इसका मोमेंटम वाई में नहीं चेंज होगा। मतलब जो मेरा फाइनल लैम्डा बनेगा वो कितने लोगों को समझ आ रहा है? H by under root of M one V one का whole square plus M two V two के होल स्क्वायर के बराबर होगा। अगर ये बात समझ आई तो बोल दो भाई कमेंट बॉक्स में भारत माता की जय। मास्टर ने दिमाग में सेट किया है। बोल भाई, बोल भाई, सोच। मैं ये कह रहा हूं कि एक बॉल इधर से आ रही है, इसका एक्स एक्सिस में मोमेंटम कितना है? एम वन we one या एम टू we to, अपने पुराने सवाल को लेकर ही चलते हैं। ये इधर से आ रहा है, वाई एक्सिस में इसका कितना है? एम वन we one. तो टकराने के बाद वाई एक्सिस में मोमेंटम कितना रहेगा? एम वन we one. और एक्स एक्सिस में मोमेंटम कितना रहेगा सर? एम टू we to. तो टोटल मोमेंटम कितना होगा सर? एम वन we one का square plus M two V two का स्क्वायर। अरे समझ आया क्या? अरे समझ आया क्या? अगर समझ आया तो सोच lambda equals to H by under root of M one V one का square plus M two V two का स्क्वायर। अरे क्लियर, एम वन we one का square plus M two V two का स्क्वायर, मतलब लैम्डा बाई एच की बात मैं करूं लैम्डा बाई एच की बात मैं करूं तो one upon m one v one को मैं क्या लिख सकता हूं, सोच एम वन we one को मैं क्या लिख सकता हूं, सोच यहां से एम वन we one को क्या एच बाई लैम्डा वन लिख सकता हूं, एच बाई लैम्डा वन लिख सकता हूं। हाँ सर, तो ये क्या हो जाएगा, h square by lambda one का square plus h square by lambda two का स्क्वायर। मतलब मैं पलट ले रहा हूं, मैं कह रहा हूं h by lambda equals to लिख लो under root of h square by lambda one का square plus h square by plus h square by lambda two का स्क्वायर। हम कह रहे हैं दोनों तरफ स्क्वायर कर लो, तो वन अपॉन लैम्डा का square equals to one upon lambda one का square plus one upon lambda two का स्क्वायर। अगर समझ आया, अगर समझ आया मास्टर ने जो बताया, तो भाई, तो भाई थोड़ा सा तो इसको दिलों के बीच में रखेंगे, क्योंकि ये प्यार करने वाला क्वेश्चन था, बहुत ही प्रॉपर क्वेश्चन था। अगर आप नए हैं, आपने इस तरह के क्वेश्चन आज के पहले प्रैक्टिस नहीं किए हैं, आप ये सवाल नहीं लगा पाएंगे। समझ रहे हो क्या? समझ रहे हो क्या? ये वन शॉट सेशन कोई ऐसा वैसा सेशन नहीं है कि बस आए, सिलेबस कवर कराया, टाइम पास किए, बच्चे को अच्छा फील कराया और घर चले गए ना। आपको आसान सवाल के साथ साथ अच्छे क्वेश्चंस भी प्रैक्टिस कराए जाएंगे। और अगर बात समझ आ रही है तो बोल भाई कमेंट बॉक्स भरना चाहिए, भारत माता की जय। अरे ठीक है क्या? अरे ठीक है क्या? अरे ठीक है क्या? हर सवाल को समझने के बाद हम कमेंट बॉक्स में ये चाहते हैं कि भरे भैया भारत माता की जय। समझे कि नहीं? अरे समझे कि नहीं? यस सर। सर मैं शुरू से कर रहा था, एटम शुरू होगा तो बता दीजिएगा। <laughs> कैसे बता दूंगा, फोन थोड़ी करूंगा यार, पागल है क्या? देखते रहे, ट्रैक करते रहे। चलो भाई बहुत बढ़िया, very good very good very good. अब देखो एक और बढ़िया सवाल, एक और ठीक सवाल, बहुत बढ़िया सवाल तो नहीं है बट हाँ ठीक सवाल है। चलो देखो ये सवाल क्या कह रहा, ये सवाल क्या कह रहा, particle P formed due to completely inelastic collision of particle X and Y having de Broglie wavelength lambda x and lambda y respectively. If X and Y are, if X and Y were moving in opposite direction, then the de Broglie wavelength of P is, then de Broglie wavelength of P is. सोच, सोच देख कितना बढ़िया सवाल बन के आया कि एक इधर से आ रहा है, एक इधर से आ रहा है, ठीक है। A particle P forms due to completely inelastic collision of particle X and Y having de Broglie wavelength lambda x and lambda y. ये पार्टिकल x है और ये पार्टिकल y है, ये इधर जा रहा होगा, ये इधर जा रहा होगा। मान लो ये इधर जा रहा है vx रफ्तार से, मान लो ये इधर जा रहा है V, V, B V रफ्तार से। इसका मास mx है, इसका मास कितना है सर, my है, ठीक है। ये दोनों एक दूसरे के ऑपोजिट डायरेक्शन में जा रहे हैं। If x and y are moving in opposite direction then de Broglie wavelength of P. अरे बात समझ आ रही है। पार्टिकल P का जो डी ब्रॉगली वेवलेंथ होगा वो कितना होगा, ये दोनों कंबाइन हो गए, ये दोनों जुड़कर, ये दोनों जुड़कर मान लो किसी रफ्तार से इधर चले गए भी, मान लो ये दोनों जुड़कर किसी रफ्तार से इधर चले गए भी। अरे क्लियर है, अरे क्लियर है, बोलो भैया, अरे क्लियर है, बोलो भैया, यस सर। तो सर लेमडा एक्स कितना होगा? सर लेमडा एक्स को अगर हम लिखेंगे तो ये एच बाई पी एक्स लिखेंगे, लेमडा वाई अगर लिखेंगे तो sir H by P Y लिखेंगे और लेमडा ऑफ पी लिखेंगे। कंबाइन होने के बाद पी हो गया तो सर इसको क्या लिखेंगे? सर एच बाई पी लिखेंगे। अरे समझ रहे हो क्या, अरे समझ रहे हो क्या? चलो इतना हम तुमको सिखा दिए हैं, 2019 का सवाल है, जरा इसको ट्राई करो तो बताओ क्या आंसर आएगा, बताओ तो क्या आंसर आएगा। आशीष जी कह रहे हैं सर आज पूरा एटम्स और न्यूक्लियाई भी करा दीजिएगा। सर एटम्स भी करा देंगे, न्यूक्लियाई भी करा देंगे और आपका सेमीकंडक्टर्स भी कराएंगे, चिंता मत करिए, सब पढ़ा के सिखा के दिमाग में सेट करके जाएंगे। ये आपके पास कहानी हो गई, ये आपके पास कहानी हो गई। तो हम तो ये कह रहे हैं कि एक बात हमको ये पता है कि ये इधर से आ रहा है पीएक्स, ठीक है, ये इधर से आ रहा है भैया पीवाई, ये पीएक्स हो गया, ये पीवाई हो गया, और ये किसके बराबर होगा सर? ये बराबर होगा पी के, मोमेंटम कंजर्व। तो पीएक्स की वैल्यू कितनी होगी sir? H by lambda X. PY की वैल्यू कितनी होगी? अरे ऑपोजिट डायरेक्शन में आ रहा था तो माइनस पीवाई कर दिया। अरे क्लियर है, पीवाई की वैल्यू कितनी होगी sir? H by lambda Y, और पी कितना होगा सर? एच बाई लेमडा। लो भैया एच बाई लेमडा, एच से एच कट जाएगा, क्या आंसर मिलेगा? एच से एच कट जाएगा, बोलो तो एच से एच कट जाएगा, वन बाई लेमडा जो होगा ये बराबर हो जाएगा one by lambda X minus one by lambda Y के। देखो इनिशियल मोमेंटम तो यही है ना, इधर वाले का पॉजिटिव इधर वाले का नेगेटिव, तो भैया P X minus P Y equals to P, तो one by lambda equals to one upon lambda X minus one upon lambda Y, मतलब लेमडा की वैल्यू कितनी हो जाएगी sir? Lambda X lambda Y upon mod of lambda X minus lambda Y. अरे क्लियर है, lambda X lambda Y upon lambda X minus lambda Y. ये फॉर्मेट जरूर दिमाग में सेट कर लीजिएगा कि मॉडर्न में अगर सवाल आएगा, सर मैं आया 2x speed से, बहुत बढ़िया, वेरी गुड वेरी गुड। अगर मॉडर्न में कोलिजन का सवाल आया तो ये कॉन्सेप्ट और ये कॉन्सेप्ट दोनों दिमाग में सेट कर लीजिएगा, दोनों दिमाग में सेट कर लीजिएगा, कुछ करने की जरूरत नहीं है, आराम से हो जाएगा, ठीक है। चलो अब हम तुमको एक बेसिक इसका, इस कोलिजन का एक बेसिक फॉर्मेट बता देते हैं, वो क्या है। मान लो, मान लो भैया एक बेसिक फॉर्मेट तुमको क्या सिखा रहे हैं, देखो बेसिक फॉर्मेट तुमको सिखा रहे हैं, अच्छे से पढ़ना अच्छे से समझना। मान लो हम कह दे रहे हैं कि एक पार्टिकल इधर से आ रहा है, इसका मोमेंटम है P1, ठीक है, चलो, या मास m1 है, वेलोसिटी v1 है। एक पार्टिकल कहीं मान लो इधर से आ रहा है, इसका मास m2 है और वेलोसिटी v2 है, ये दोनों टकराते हैं और ऐसे टकराते हैं इनका कोफिशिएंट ऑफ रिस्टिट्यूशन E हो जाता है, कोलिजन का सवाल बन जाता है। तो आपको कुछ नहीं करना है, आपको बस इनिशियल मोमेंटम और फाइनल मोमेंटम कंपेयर करके फाइनल रफ्तार निकालनी है। वो दो इक्वेशन से निकलेगी, एक कोफिशिएंट ऑफ रिस्टिट्यूशन से आएगी और एक कंजर्वेशन ऑफ लीनियर मोमेंटम से आएगी। इन दोनों से रफ्तार लिखिए और lambda equals to H by P लिखिए, बस खत्म बात, आंसर निकल जाएगा। यही फॉर्मेट अपने दिमाग के अंदर बिठा कर रखिए, ठीक है। अदरवाइज आपको इससे कठिन कुछ नहीं मिलने वाला।
इससे और इससे कठिन कुछ नहीं मिलने वाला। जो JEE mains में मिलेगा वो इतना ही मिलेगा, और इस तरह के क्वेश्चन आपको रिपीट टेलीकास्ट में देखने को मिल सकते हैं। तो थोड़ा मेरे भैया हम तुमसे हाथ जोड़ के विनती करते हैं, ये जो लास्ट वाला हिस्सा कराए हैं डी ब्रॉगली का, इनको अच्छे से करके जाना, कोलिजन वाला सवाल अच्छे से करके जाना, तभी कर पाओगे, तभी कर पाओगे, नहीं तो भैया, नहीं तो भैया खेला हो जाएगा तो हम नहीं जानते, फिर हमारा दोष मत देना। ये देखो ये सवाल है, ये देखो ये सवाल, ये कह रहा particle A of mass M initially and initial velocity v collides with a particle v of mass m by 2 which is at rest. The collision is head on and elastic. The collision is head on and elastic. Collision कैसा है सर? हेड ऑन कोलिजन है और सर इलास्टिक कोलिजन है। The ratio of the de Broglie wavelength lambda A to lambda B after the collision is, after the collision क्या होगा इनका lambda A and lambda B. Collision का तीन सवाल करा दिए हैं, जान लेना, डी ब्रॉगली में इंपॉर्टेंट मार्क कर लेना। कोलिजन वाला सवाल लगाना है तो लगाना है तो लगाना है, और तो सिंपल फॉर्मूले वाले हैं और तो कर ही ले जाओगे, ठीक है। इन दोनों पार्ट से एक सवाल फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट से, एक सवाल डी ब्रॉगली से, हंड्रेड परसेंट गारंटी लिखवा लो, आएगा तो आएगा, समझ रहे हो ना? हाँ आज ही कराएँगे तुषार जायसवाल, आज ही कराएँगे। अभी तो चार घंटा हुआ है बेटा, अभी तो चार घंटा हुआ है, अगले चार घंटे एटम्स एंड न्यूक्लियाई चलेगा, उसके बाद अगले डेढ़ घंटे हमारा सेमीकंडक्टर डिवाइसेस चलेगा, नौ साढ़े नौ घंटा पढ़ाएँगे, ठीक है। चलो आओ देखो, देखो भैया ये सवाल करो, particle A of mass m initial velocity v collides with a particle B of mass m by two which is at rest. The collision is head on and elastic. The rest the ratio of de Broglie wavelength lambda and lambda b after the collision is, ओहो कोलिजन इलास्टिक है, कोलिजन इलास्टिक है, हम कह रहे हैं इसका मास m है, इसका मास m by two है, ये रेस्ट में है, इसकी रफ्तार कितनी है v है, तो P initial equals to P final, P initial equals to P final. टकराने के बाद ध्यान से सुनिएगा, टकराने के बाद हम कह रहे हैं m वाले की रफ्तार हो गई v1 और m by two वाले की रफ्तार हो गई v2। दोनों का मास अगर बराबर होता तो एक रुक जाता और दूसरा आगे बढ़ जाता, लेकिन दोनों का मास बराबर नहीं है। ये बिफोर कोलिजन की स्थिति है, ये आफ्टर कोलिजन की स्थिति है, ठीक है। चलो भैया, तो पी इनिशियल कितना है sir? M into V. P final कितना है सर? पी फाइनल है sir M into V one plus M by two into V two. Equation A sir, दो unknown sir, coefficient of restitution, perfectly elastic है सर, ई की वैल्यू वन, परफेक्टली इलास्टिक है सर, ई की वैल्यू वन। ई क्या होता है sir? Velocity of separation upon velocity of approach, मतलब V two minus V one upon velocity of approach कितना है सर? वेलोसिटी ऑफ अप्रोच है we minus zero. देखो भैया वेलोसिटी ऑफ अप्रोच कितना है? V minus zero, velocity of separation कितना है? V two minus V one. कितनी रफ्तार से अलग हो रहे हैं? V two minus V one कितनी रफ्तार से पास आ रहे हैं? ये रुका हुआ है और ये वी रफ्तार से पास आ रहा है, तो वी माइनस जीरो. यहां से क्या मिलेगा? यहां से मिलेगा V two minus V one equals to V two minus V one equals to V. तो यहां से क्या लिखोगे? यहां से क्या लिखोगे सर? अब देखो दो इक्वेशन हो गया, ये इक्वेशन बी हो गया, तो यहां से देखो इन दोनों इक्वेशन में M V equals to M V one की जगह क्या लिख लेंगे सर? We one की जगह हो जाएगा we to minus we.
V two minus V, और यहां क्या हो जाएगा sir, m by two V two. अब निकालो, अब निकालो, अब तो ये सवाल बन गया तुम्हारे पास कितना, थ्री बाई टू और एम वी एम वी जुड़ के कितना हो जाएगा सर, ये टू एम वी इक्वल्स टू कितना हो जाएगा, देखो एम वी इधर आएगा तो एम वी और एम वी जुड़ के टू एम वी हो गया, और यहाँ m by two V two है और ये एम वी टू है, दोनों जुड़ेंगे तो कितना हो जाएगा, ये अपने पास three m by two V two हो जाएगा, three m by two V two हो जाएगा, एम से एम कट जाएगा, आ, दो इधर चला जाएगा तो वी टू की value four by three V हो जाएगा। अगर V two four by three V हो गया, अगर V two four by three V हो गया तो वी वन कितना हो जाएगा, सोचो वी वन कितना हो जाएगा, सही कर रहे हैं, दो दूना चार, चार बटे तीन, सही कर रहे हैं ना, V two minus V one, हाँ वी टू बड़ा वी वन छोटा, फोर बाई थ्री वी, हाँ माइनस वी वन, ठीक है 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 भैया। तो भैया वी वन कितना हो जाएगा sir, V two minus V one equals to V है, तो वी टू कितना है सर, थ्री बाई फोर वी है, अरे क्लियर है, फोर बाई थ्री वी है। वी टू कितना है sir, four by three V minus V equals to V one, तो वी वन इक्वल्स टू कितना सर, वी बाई थ्री। अरे क्लियर है क्या, अरे क्लियर है क्या, अरे क्लियर है क्या, देख लो देख लो देख लो देख लो, फोर बाई थ्री वी है, यहां पर हमने क्या लिख दिया सर, यहां पर हमने लिख दिया four by three V, V one का हमको पता नहीं, वी वन का हमको पता नहीं, वी भैया वी भैया वी भैया, अरे क्लियर है क्या, अरे भैया यहां से वैल्यू रख के आंसर निकाले हैं, आंसर निकाले हैं, बस यहां रख दिए हैं और खत्म बात। अब हमको निकालना क्या है, अब हमको निकालना क्या, अब हमसे पूछ रहा है, अब हमसे पूछ रहा है the collision is head on and elastic, the ratio of their de Broglie wavelength lambda A and lambda B, lambda A and lambda B निकालना है तो कैसे निकालोगे sir, lambda A equals to लिखेंगे sir H by M into रफ्तार, वी वन कितना है sir V by three, lambda B कितना लिखेंगे सर, ये लिखेंगे सर एच बाई मास कितना है एम बाई थ्री और रफ्तार V two that is four V by three. देखो क्या मिलेगा, अरे देखो क्या मिलेगा, एच से एच कट जाएगा, लेमडा एम से एम कट जाएगा और इस वी से ये वी कट जाएगा, तो lambda A by lambda B कितना मिलेगा, तीन से तीन कट जाएगा, एक तीन ऊपर चला जाएगा सर, थ्री बाई फोर अपने पास आंसर हो जाएगा। Lambda A by lambda B की वैल्यू कितनी हो जाएगी, अरे कोनो आंसर है नहीं है, कोनो आंसर है नहीं है, कुछ तो गलत किए हैं हम लोग, क्या गलत किए, क्या गलत किए हैं, फोर वी बाई थ्री लिखे हैं, यहां पर वी बाई थ्री लिखे हैं, मास कितना है, एम और एम बाई टू मास है ना, एम और एम बाई टू मास है ना, हाँ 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 यही तो गलत लिखे हैं, एम और एम बाई टू मास है कि एम और एम बाई थ्री मास है, एम और एम बाई टू मास है, इधर एम बाई टू लिखे थे, हाँ हाँ बस बस बस, यहां कितना हो जाएगा सर, एम बाई टू हो जाएगा, ये दो दूना चार हो जाएगा सर, वन बाई टू आंसर आ जाएगा। अरे इस तीन से, ये देख भाई, इस तीन से ये तीन कट जाएगा, ये दो दूना चार हो जाएगा, ये दो यहां चला जाएगा, तो अपने पास वन बाई टू आंसर हो जाएगा। बोलो क्लियर है क्या, अरे बोलो क्लियर है क्या, क्या आंसर होगा सर, क्या आंसर होगा सर, वन बाई टू कहीं दे रखा है क्या, one by two lambda A by lambda B that is equal to one by two, one by two will be the right answer. अरे क्लियर है क्या, हाँ एम बाई टू गड़बड़ हो रहा था वही तो, चलो बहुत सही, बहुत बढ़िया, वेरी गुड, ऐसे कैलकुलेशन देख देख के लगा दिया करो, ठीक है। हाँ मास रॉन्ग लिखे थे, बहुत बढ़िया बच्चे, वेरी गुड।
अरे भैया समझ आया कि नहीं समझ आया? सर मैच्ड, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया, वेरी गुड वेरी गुड। यहां खत्म होता है हमारा, यहां खत्म होता है हमारा। ये कैलकुलेशन थोड़ा एक बार वेरीफाई कर लीजिएगा अपने हिसाब से, जो हम लिखे हैं इसको थोड़ा वेरीफाई कर लीजिएगा अपने हिसाब से, और तो हम ठीक ही लिखे हैं, ठीक है, फिर भी एक बार थोड़ा वेरीफाई कर लीजिएगा। चलिए अब इसके बाद यहां हमारा दौर खत्म होता है एक पार्ट का, मतलब हम अपने चार घंटे में आठ नंबर अपना सॉलिड कर चुके हैं। चार घंटा पंद्रह मिनट चौबीस सेकंड के अंदर हम लोग अपना आठ नंबर सॉलिड कर चुके हैं। अरे बोलो बात समझ आ रही है क्या? हाँ, कोलिजन का फॉर्मूला लगा है तुषार जायसवाल जी। आहा क्या बात है, गले को सुकून मिला, गले को सुकून मिला। ओहो ओहो ओहो, चलो भैया चलो भैया चलो भैया, तो अब नया चैप्टर शुरू करने जा रहे हैं। चैप्टर का नाम है एटम्स, चैप्टर का नाम है एटम्स। अब एक बार ईमानदारी से प्यार से सब लोग सुकून से बोलेंगे भारत माता की जय। चलो भैया कितना सॉलिड हुआ सर, कितना सॉलिड हुआ सर? आठ नंबर सॉलिड हुआ है, ठीक है। आ भाई चलो भाई आ जाओ, माइंड मैप दीजिए सर प्लीज। माइंड मैप पे तुम लोग व्यूज ही नहीं ले आते हो यार, एक हजार दो हजार व्यूज आते हैं। अब एक हजार दो हजार व्यूज के लिए कौन इतना मेहनत करे, थोड़ा तुम लोग प्रमोट कर दिया करो, स्टोरी स्टोरी लगा दिया करो तो डालें। डी ऑल राइट है, हाँ भाई चलो बहुत बढ़िया। एटम्स की शुरुआत करने जा रहे हैं और एटम्स की शुरुआत करने जा रहे हैं, क्या लिखकर सर लिख के जा रहे हैं, भारत माता की, भारत माता की जय। यस सर, चलिए सर, चलिए सर, भारत माता की जय। नया चैप्टर शुरू करते हैं, नया चैप्टर शुरू करते हैं। एकदम दिमाग फ्रेश कर लीजिए, दिल फ्रेश कर लीजिए, सब कुछ एकदम शुरू से शुरू करते हैं और आपके दिमाग में सब कुछ फिट करने की पूरी कोशिश करते हैं। बढ़िया मस्त दमा, दमदार लेवल पे आपकी कहानी लेकर चलते हैं। चलो भैया देखो, एटम की कहानी शुरू होती है। वैसे तो मैं बताऊं ना, मुझे दुनिया का सबसे वाहियात सब्जेक्ट फिजिक्स लगता है और फिजिक्स में भी सबसे वाहियात modern physics लगता है। साला किसी को कुछ पता ही नहीं है, सब लोग आ रहे हैं एक दूसरे गलत साबित कर रहे हैं, अपने आप को सही साबित कर रहे हैं। इसी युद्ध में पूरी फिजिक्स चल रही है, ठीक है। चलो देखो, हाँ चलो भैया तो शुरू करते हैं। एटॉमिक मॉडल सबसे पहले अपने आते हैं डाल्टन भाई साहब, डाल्टन एटॉमिक थ्योरी आती है और डाल्टन एटॉमिक थ्योरी में क्या कहा जाता है कि एटम जो होते हैं वो अनडिविजिबल होते हैं, स्फेरिकल इन शेप होते हैं, सबसे छोटे पार्टिकल्स होते हैं, एटम को और तोड़ा नहीं जा सकता, ठीक है। ये डाल्टन की कहानी थी। हाँ, लोग ने लगभग पचास साठ साल तक, पचास साल तक डाल्टन की इस बात को माना, समझा और आगे तक बढ़ते रहे, ठीक है।
अच्छा, उसके बाद इन्होंने और भी बातें कही थी जो हमारे किसी काम की नहीं है, वो मैं यहां थ्योरी में लिख दिया हूं भैया, आगे आप इसको पढ़ लीजिएगा। जितना इसमें काम की बात थी वो हम डाल्टन एटॉमिक थ्योरी में आपको बता दिए। उसके बाद आते हैं जेजे थॉम्सन। जेजे थॉम्सन कहते हैं कि नहीं भैया, एटम जो है ना वो सबसे छोटा नहीं है, एटम को और तोड़ा जा सकता है, एटम के अंदर इलेक्ट्रॉन भी होता है। और उसने एक मॉडल दिया, जेजे थॉम्सन ने एक मॉडल दिया जिसका नाम होता है भैया प्लम पुडिंग मॉडल या वाटरमेलन मॉडल। उसने क्या कहा, उसमें कहा कि भैया भैया जो वाटरमेलन के सीड्स है ना वो इलेक्ट्रॉन्स हैं, वाटरमेलन के जो सीड्स हैं वो क्या है, इलेक्ट्रॉन्स है, और जो फ्रूट वाला पार्ट है वो पॉजिटिव चार्ज है। प्रोटॉन वोटॉन का नाम नहीं दिया उन्होंने, कहा वो पॉजिटिव चार्ज है। मतलब एटम जो है वो दो चीजों से मिलकर बना है, एक नेगेटिव पार्ट है और एक पॉजिटिव पार्ट है। और जैसे ही ये बात जस्टिफाई हुई, जैसे ही ये बात जस्टिफाई हुई, और ये जस्टिफाई कैसे हो रही थी, थर्माइनिक एमिशन की वजह से, हीट की वजह से मेटल सरफेस से इलेक्ट्रॉन्स बाहर निकल रहे थे जब उनको एक्स्ट्रा हीट मिल रही थी। तो जब कोई चीज अगर एटम से बाहर निकल के आ रही तो मतलब उस एटम के अंदर है ना भैया, तो एटम के अंदर है तो एटम के अंदर इलेक्ट्रॉन्स हैं जो निकल के बाहर आ रहे थे। अरे क्लियर है? तो भैया जब निकल के बाहर आ रहे थे तो उस थ्योरी को हमारे डाल्टन साहब जस्टिफाई नहीं कर पाए, इनका गेम ओवर हो गया। लेकिन उसके साथ में पैरेलल में एक कहानी चल रही थी जिसका नाम था absorption emission spectrum. Absorption emission spectrum में क्या होता था, एक डिब्बा लिया जाता था, उस डिब्बे के अंदर, उस डिब्बे के अंदर क्या करते थे, एलिमेंट जैसे कुछ भी हमको कोई नया एलिमेंट मिला, उस एलिमेंट का पाउडर्ड फॉर्म उसके अंदर भर देते थे और एक पॉसिबल इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडियन वहां से, रेडिएशन वहां से पास कराया जाता था, सारी पॉसिबल वेवलेंथ का। तो होता क्या था कि जेडएनएस की एक पीछे फ्लोरेसेंट प्लेट लगी रहती थी, वहां पर हमको कुछ रेडिएशन मिलता था और फिर उसके बाद क्या होता था, उसको हटा लिया जाता था, फिर दूसरी प्लेट लगाई जाती थी, तो थोड़ी देर बाद हमको फिर कुछ फ्लोरेसेंट मिलता था। तो ऐसा मिलता था। ये अपने पास एब्जॉर्प्शन एमिशन स्पेक्ट्रम की कहानी थी। आगे अभी जब इसके बारे में पढ़ेंगे तो डिटेल में आपको समझाएंगे। लेकिन ये जो फिनोमेना हो रहा था इसको भैया हमारे ये जो कहानी थी इनकी क्या नाम है हमारा, क्या नाम है हमारे, ये हमारे atomic model, Thomson atomic model भाई साहब ये एक्सप्लेन नहीं कर पाए, ठीक है। और ये थर्माइनिक एमिशन को तो एक्सप्लेन कर दिए, थर्माइनिक एमिशन को तो एक्सप्लेन कर दिए भैया, फोटोन गिरा इलेक्ट्रॉन बाहर निकला उसको समझा दिए, अरे इनको किसी भी तरह से हीट मिली इलेक्ट्रॉन बाहर निकला उसको समझा दिए। लेकिन भैया रदरफोर्ड का पैरेलल में एक एक्सपेरिमेंट चल रहा था और उसने कहा कि भैया मैक्सिमम स्पेस जो एटम का है वो एम्प्टी है, सब लोग जानते हैं। तो ये तो कह रहे थे कि पूरा एटम भरा हुआ है, अंदर क्या है, वाटरमेलन का फ्रूट है जो पॉजिटिव चार्ज है और सीड क्या है, नेगेटिव चार्ज है। तो यही तो कहानी सारा गड़बड़ हो गया, यहां पर इनका मॉडल फेल हो गया। हाँ, atoms are spherical in shape, इसको जस्टिफाई वस्टिफाई कर दिया था, छोटी मोटी बातें कर दी थी। उसके बाद जो सबसे इंपॉर्टेंट थ्योरी जहां से हमको पढ़ना है उनका नाम था भैया रदरफोर्ड्स अल्फा स्कैटरिंग एक्सपेरिमेंट। ये आए तो इन्होंने एक अप्रोच दी, इन्होंने कहा कि भैया एक गोल्ड फॉइल ले लो, सब लोग इसके बारे में जानते हैं, इस वजह से मैं बहुत ज्यादा टाइम पास नहीं कर रहा हूं इधर, आराम से तुम लोगों को प्यार से बातें सिखा दे रहा हूं और अपन आगे बढ़ जाएंगे। इन्होंने क्या किया, एक गोल्ड फॉइल को लिया और यहां बीच में रख दिया और यहां पर एक सोर्स रख दिया अल्फा पार्टिकल का, ठीक है। इस अल्फा पार्टिकल को एक्सेलरेट किया इलेक्ट्रिक फील्ड की मदद से, बहुत हाई एक्सेलरेशन तक एक्सेलरेट किया और इस गोल्ड फॉइल के ऊपर गिराया। ये गोल्ड फॉइल इतनी पतली थी कि नेकेड आई से दिखाई भी नहीं दे रही थी।
ये गोल्ड फॉइल इतनी पतली थी कि ये नेकेड आई से दिखाई नहीं दे रही थी। गोल्ड क्यों लिया गया? क्योंकि गोल्ड सबसे ज्यादा डक्टाइल होता है, मतलब गोल्ड इतना डक्टाइल होता है कि उसमें एक एटम की लेयर बनाई जा सकती है। अरे बात समझ रहे हो, एक एटम की पूरी एक लेयर बनाई जा सकती है। तो जब इसके ऊपर इन्होंने खूब सारे अल्फा पार्टिकल्स की बंबार्डमेंट कराई तो क्या हुआ वो कहानी तो सब लोग जानते हैं। क्या हुआ वो कहानी तो सब लोग जानते हैं कि भैया यहां से खूब सारे पार्टिकल्स आए, अल्फा पार्टिकल्स आए, मैक्सिमम अल्फा पार्टिकल्स अनडिविएटेड निकल गए, मैक्सिमम अल्फा पार्टिकल्स अनडिविएटेड निकल गए, कुछ अल्फा पार्टिकल थीटा डिग्री पर निकले, कुछ अल्फा पार्टिकल थीटा डिग्री पर डेविएट हुए, और एकाध ऐसे one in a million alpha particle ऐसे थे जो यहां गए, टकराए और टकरा के वापस आ गए। और जैसे ही रदरफोर्ड ने यह देखा कि कुछ ऐसे पार्टिकल्स है जो 180 डिग्री पर वापस आ जा रहे हैं और उसमें काइनेटिक एनर्जी बढ़ाता जा रहा है, बढ़ाता जा रहा है, बढ़ाता जा रहा है, लेकिन वो वापस आ ही रहे हैं। तो जब उसे देखा कि मैक्सिमम अनडेविएटेड निकल गए, जिनके ऊपर कोई फर्क ही नहीं पड़ा अल्फा पार्टिकल्स के ऊपर, तो ये उसने कह दिया कि एटम का जो मैक्सिमम स्पेस है वो खाली है, लेकिन एटम के सेंटर पर कोई चीज है, एटम के सेंटर पर कोई चीज है जहां पर मेरा अल्फा पार्टिकल जा रहा है, टकरा के वापस आ जा रहा है। और भाई उस सेंटर की चीज का नाम रखा न्यूक्लियस, और कहा कि ये दो चीजों से मिलकर बना है, न्यूट्रॉन और प्रोटॉन। उसी समय चैडविक वेडविक भी आ गए थे, न्यूट्रॉन प्रोटॉन की खोज भी हो गई थी। ठीक है भाई, तो यहां से गया अपना अल्फा पार्टिकल इस न्यूक्लियस से टकराया और टकरा के वापस आ गया। जब टकरा के वापस आ गया तो कमेंट हुआ कि इलेक्ट्रॉन्स जो हैं वो, वो इसके चारों तरफ गोल गोल घूम रहे हैं, मैक्सिमम स्पेस खाली है, इलेक्ट्रॉन्स चारों तरफ गोल गोल घूम रहे हैं, न्यूक्लियस के अंदर प्रोटॉन और न्यूट्रॉन है। और कमेंट दिया, और कमेंट दिया कि 99% ऑफ, 99.9% ऑफ द वेट, क्या, क्या कमेंट दिया, 99.9% ऑफ वेट जो होता है एटम का, वेट इज ऑक्यूपाइड बाय, या मास लिख लो, 99.9% of mass is occupied by, occupied by 0.1% of the volume, 0.1% of volume, that is known as, that is known as volume of, volume of nucleus. इसको किस नाम से जाना जाता है सर? न्यूक्लियस के वॉल्यूम के नाम से जाना जाता है। अच्छा, मतलब न्यूक्लियस अंदर है। अरे भैया ये न्यूक्लियस जो अंदर है ये न्यूट्रॉन प्लस प्रोटॉन का कॉम्बिनेशन है, इसकी डेंसिटी कैसी होगी सर? इसकी डेंसिटी वेरी हाई होगी, बहुत ज्यादा होगी। इलेक्ट्रॉन्स इसके चारों तरफ गोल गोल घूम रहे हैं। तो सवाल यह पैदा हुआ कि ये इलेक्ट्रॉन्स जो हैं क्या इस अल्फा पार्टिकल को डेविएट नहीं करा सकते हैं? ये alpha particle positive charge particle है, अगर ये इन इलेक्ट्रॉन्स के पास जाएगा तो क्या इनके बीच में इलेक्ट्रोस्टैटिक अट्रैक्शन रिपल्सन नहीं होगा? तो रदरफोर्ड ने कहा नहीं होगा। फिर उसने कहा क्यों? कहा कि इट इज लाइक कि तुम खड़े हो एक पहाड़ के नीचे और ऊपर से एक बहुत बड़ा सा पत्थर रोल करता हुआ आ रहा है और तुमको कहना है रख रोक लो, पत्थर रोक लोगे?
बोलो पत्थर रोक लोगे? यस या नो में जवाब देना। क्या पत्थर रोक लोगे? नहीं रोक पाओगे सर। क्यों नहीं रोक पाओगे? पत्थर क्यों नहीं रोक पाओगे? क्योंकि उसकी काइनेटिक एनर्जी इतनी ज्यादा है ना कि तुम जो रिपल्शन ऑफर करोगे उसको या तुम जो अट्रैक्शन ऑफर करोगे उसको, उससे उसको कोई फर्क नहीं पड़ेगा। तुम्हारे ऊपर से चढ़ेगा और चढ़ के निकल जाएगा, उसको पता भी नहीं लगेगा कि हम किसी चींटी के ऊपर चढ़े थे कि नहीं चढ़े थे। अरे बात समझ आ रही है? बोल भाई, बोल भाई, क्या यहां तक कहानी क्रिस्टल क्लियर हो रही है? यस सर। चलो सर, चलो भैया, बहुत बढ़िया मेरे प्यारे मित्रों, मेरे प्यारे भाइयों। अब यहां पर देखो मुद्दे वाली बात क्या है कि इसने रदरफोर्ड ने एक, एक एक्सप्लेनेशन दिया, मैथमेटिकल एक्सप्लेनेशन दिया। क्या एक्सप्लेनेशन दिया कि number of particles deviated at any angle theta is inversely proportional to sine की power 4 theta by 2, sine की पावर 4 थीटा बाई 2। अच्छा मास्टर साहब, बहुत बढ़िया, वेरी गुड वेरी गुड, क्या बात है सर, क्या बात है सर। अच्छा तो इसका क्या फायदा होगा सर? इसका हम निकाल पाएंगे कि कितने एंगल पर कितने पार्टिकल्स जा रहे हैं एन नंबर ऑफ पार्टिकल्स में से, ठीक है। और एक ग्राफ निकल के आया, वो ग्राफ हमारे पास ऐसे था। ये ग्राफ क्या है sir? N into theta is directly proportional to cosec की पावर 4 थीटा बाई 2। चाहे कोसेक की पावर 4 थीटा बाई 2 लिख लो, चाहे 1 अपॉन साइन की पावर 4 थीटा बाई 2 लिख लो। अच्छा दूसरी बात इसने क्या कही कि इलेक्ट्रॉन जो इसके चारों तरफ गोल गोल घूम रहे हैं, मैक्सवेल की उस समय इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव थ्योरी चल रही थी। हाँ कोई बात नहीं यार, कम होने तो कम होते रहने दो, क्या कर सकते हैं, जिसको पढ़ना है वो पढ़ेगा। नाम लिखवाए थे बहुत लोग, नाम लिखवाए थे बहुत लोग, चलो कोई बात नहीं, छोड़ो, पढ़ाई करते हैं अपन, अपन अपने काम पे आते हैं भैया। चलो देखो क्या हमारा काम क्या है। हमारा काम बस इतना सा है कि हमको मन लगा के अपनी एनालिसिस पढ़नी है, अपनी एनालिसिस करनी है और सवाल लगाने हैं, ठीक है। अच्छा तो चलो भाई इस पे आ जाते हैं, रदरफोर्ड के एक्सपेरिमेंट पे आ जाते हैं। तो रदरफोर्ड के साथ प्रॉब्लम कहां होती है? रदरफोर्ड के साथ प्रॉब्लम आती है मैक्सवेल की थ्योरी की वजह से। मैक्सवेल कहता है कि दुनिया में अगर कहीं भी कोई इलेक्ट्रॉन एक्सेलरेटेड इलेक्ट्रॉन है तो वो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन एमिट करेगा। अब रदरफोर्ड भाई साहब कह दिए कि इलेक्ट्रॉन न्यूक्लियस के चारों तरफ गोल गोल घूम रहा है, तो मतलब उसके ऊपर सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन लग रहा है। खाना खाने गए सब, हाँ कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, चलो आ जाओ। उसके ऊपर एक सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन लग रहा है और सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन लग रहा है मतलब इलेक्ट्रॉन एक्सेलरेटेड है तो वो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव एमिट करेगा, और एमिट करेगा तो इलेक्ट्रॉन को गोल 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 घूम के न्यूक्लियस के अंदर आकर समा जाना चाहिए। लेकिन ऐसा हुआ नहीं, लेकिन ऐसा हुआ नहीं भाई। अच्छा भैया ऐसा हो नहीं रहा था, ऐसा होता तो कंजर्वेशन ऑफ मास जस्टिफाई नहीं रह जाता, कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी भी जस्टिफाई नहीं रह जाता। तो यहां इस बात को एक्सप्लेन करने के लिए रदरफोर्ड भाई साहब गड़बड़ हो गए, और रदरफोर्ड भी एब्जॉर्प्शन एमिशन स्पेक्ट्रम को एक्सप्लेन नहीं कर पाए थे। कैसे इलेक्ट्रॉन एक्साइट होता है, कैसे इलेक्ट्रॉन डी एक्साइट होता है, उसको भी ये दूर दूर तक छू नहीं पाए थे। बस इन्होंने मुद्दे वाली बात क्या कह दी थी, मुद्दे वाली बात कह दी थी कि एटम का मैक्सिमम स्पेस एम्प्टी है और सेंटर पे न्यूक्लियस है।
देखो सब आ गए भैया, चलो आ जाओ, पढ़ना है, सब पढ़ेंगे यार, सब पढ़ेंगे, सब बढ़ेंगे, ठीक है। चलो आओ देखो, हाँ भैया, तो यहां तक अपने पास रदरफोर्ड की कहानी क्लियर हो गई। अब रदरफोर्ड की कहानी में, रदरफोर्ड की कहानी में एक दो बातें और छोटी छोटी आती हैं, वो क्या है, एक दो बातें और छोटी छोटी आती हैं, वो क्या है, जरा उनको भी देख लेते हैं, देख लेते हैं भैया, तब उसके बाद सीधे सवाल पे आएंगे। Distance of closest approach, distance of closest approach, ये क्या है भैया, ये आपके पास एक न्यूक्लियस है सर। ये क्या है सर, ये अपने पास एक न्यूक्लियस है, ठीक है सर। न्यूक्लियस में क्या है सर, प्रोटॉन्स है जिसके ऊपर चार्ज कितना है सर, प्लस जेड है। अगर हम कह रहे हैं यहां से एक अल्फा पार्टिकल जिसको हम वी रफ्तार से दौड़ा दे रहे हैं, जिसका मास कितना है सर, एम है, अगर ये यहां जा रहा है वी रफ्तार से, यहां से ऐसे वापस आ जा रहा है, तो भैया जितने डिस्टेंस से ये वापस आ जा रहा है ना, इसी डिस्टेंस को कहा जाता है distance of closest approach. Maximum कहां तक ये पहुंच पाया, तो जब बहुत ज्यादा हाई एक्सेलरेशन से लगभग ten to the power six metre per second की रफ्तार से जब इसने, जब इसने इसको टच कराया ना, तो ये जो डी हमको मिला ये ten to the power minus fourteen metre की रेंज में मिला, और इसी को कोड किया, इसी को कोड किया कि this is the size of the, this is the size of the nucleus. अरे क्लियर है, क्या बोला इसने कि this is the size of the nucleus, ten to the power minus fourteen to ten to the power minus fifteen metre की रेंज। अरे क्लियर है, कैसे कोट किया सर, कैसे कोट किया, डिस्टेंस ऑफ क्लोजेस्ट अप्रोच निकाला कि यहां पर इसके पास काइनेटिक एनर्जी कितनी है, initial kinetic energy plus initial potential energy equals to final kinetic energy plus final potential energy, conservation of energy. Initial kinetic energy master साहब one upon two M V square, initial potential energy master साहब जीरो। जब ये यहां पहुंचा कहीं तो भैया इसका मास एम था, अल्फा पार्टिकल था, चार्ज कितना था सर, अल्फा पार्टिकल पे चार्ज टू ई होता है, तो हम क्या कहेंगे final potential energy K Z E into two E, K Q one Q two by distance of closest approach कितना सर, डी। अच्छा जब ऐसा हुआ तो हमने कहा one upon two M V square equals to कितना हो गया सर, ये हो गया K Z E two K Z E square by D. और यहां से डिस्टेंस ऑफ क्लोजेस्ट अप्रोच का फॉर्मूला आता है डी इक्वल्स टू कितना, D equals to four K Z E square divided by M into V square. ये हमारे पास फॉर्मूला हो जाता है डिस्टेंस ऑफ क्लोजेस्ट अप्रोच का। अच्छा इसके साथ एक और बात रदरफोर्ड ने कही है, तीन बातें आपको ध्यान देनी है। पहली बात क्या ध्यान देनी है कि जो रिलेशन है किसका, N theta is inversely proportional to sine की power four theta, angle of deviation वाला। दूसरी बात आपको डिस्टेंस ऑफ क्लोजेस्ट अप्रोच जो कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी है। और तीसरी इंपॉर्टेंट बात जो इंपैक्ट पैरामीटर है। इंपैक्ट पैरामीटर में भी आपको कुछ खास याद रखने की जरूरत नहीं है। इंपैक्ट पैरामीटर आपको याद रखना है कि डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है कॉट थीटा बाई टू के। इससे जेईई मेन सवाल पूछ चुका है, B is directly proportional to cot theta by two, इससे जेईई मेन सवाल पूछ चुका है। समझना इंपैक्ट पैरामीटर क्या होता है। ये न्यूक्लियस है आपके पास, अगर कोई अल्फा पार्टिकल यहां से पास कर रहा है तो वैसे डेविएट हो जा रहा है, तो देखो इसको जाना सीधा था, यहां से ये जो बी डिस्टेंस है ना, यही डिस्टेंस इंपैक्ट पैरामीटर कहलाती है। अरे बात समझ आ रही है? कितने एंगल पर डेविएट हो गया सर? थीटा एंगल पर। थीटा एंगल पर यह डेविएट हुआ। अगर ये सीधा निकल जाता तो ये जो पैरेलल डिस्टेंस होती है न्यूक्लियस वाली लाइन का और अल्फा पार्टिकल वाली लाइन के बीच का जो परपेंडिकुलर डिस्टेंस होता है, इसी को इंपैक्ट पैरामीटर कहा जाता है। अगर मेरी बात समझ आ रही है तो भाई कमेंट बॉक्स में बोल दो भारत माता की जय। उसके बाद अभी हम कंक्लूजन पे पहुंचते हैं और फिर उसके बाद आपको रदरफोर्ड के खूब सारे क्वेश्चंस प्रैक्टिस करा देते हैं। बोलो भैया, बोलो भैया, जल्दी बोलेंगे, जल्दी बोलेंगे, जल्दी बोलेंगे। यस सर, चलो फटाफट आ जाओ बच्चों। देखो भाई बहुत बढ़िया। अब हमारे पास, अब हमारे पास अगर रदरफोर्ड को हम कंक्लूड करें, रदरफोर्ड को हम, रदरफोर्ड को अगर हम कंक्लूड करें तो हमें क्या मिला कि जो पार्टिकल्स डेविएट हो रहे हैं वो कितने एंगल पर डेविएट हो रहे हैं सर? साइन की पावर फोर थीटा बाई टू। अच्छा दूसरा क्या, distance of closest approach sir D equals to कितना है sir? Four K Z E square divided by M V square. अच्छा सर, और तीसरी इंपॉर्टेंट बात, impact parameter that is directly proportional to cot theta by two, B is directly proportional to cot theta by two. अब इन्हीं तीन फॉर्मूले से JEE mains क्वेश्चन पूछ चुका है, इन्हीं तीन फॉर्मूले से JEE mains क्वेश्चन पूछ चुका है। आ जाओ देखो, देखो सबसे पहला तो ये देखो, ये क्या कह रहा है, द नंबर ऑफ पार्टिकल्स, सुनना सुनना ध्यान से, ये किस ईयर में पूछा गया था ये मुझे याद नहीं, लिखा नहीं है यहां पर, मतलब टाइपिंग एरर हो गया होगा। The number of particles scattered at 60 degree is 100 per minute in alpha particle scattering experiment. Using gold foil, calculate the number of particle per minute scattered at 90 degree angle. 90 degree angle पर कितने नंबर ऑफ पार्टिकल्स स्कैटर हुए होंगे? हमको पता है कि 60 डिग्री पर कितने स्कैटर हुए हैं सर? 100 पर मिनट। अरे बात समझ आ रही है? तो हम क्या लिखेंगे sir? N at theta is directly proportional to, N at theta is directly proportional to, क्या लिख लो, या तो 1 upon inversely proportional to 1 upon sine की पावर 4 थीटा बाई 2। ये हमारे पास रिलेशन है जो हमको बाई हार्ट याद रहना चाहिए। और अगर हमारी बतिया आपको समझ आ रही है तो बोल दो भैया, बोल दो भैया हाँ मास्टर साहब, थोड़ा दिल आग बना दो और ये लाइक्स को 350 पहुंचा दो, थोड़ा हमको भी अच्छा लगेगा, हमारा भी मोटिवेशन बढ़ेगा, थोड़ा सब्सक्राइबर भी बढ़ा दो यार। <coughs> ओ, खांसी आ जा रही है यार। लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दो, थोड़ा स्टोरी स्टोरी लगा दो, बता दो कि हाँ कोई मास्टर मॉडर्न पढ़ा रहा है, पूरा मॉडर्न पढ़ा के छोड़ेगा, 10 घंटा लगे, 11 घंटा लगे, 12 घंटा लगे, ठीक है। चलो आओ देखो, तो यहां पर क्या लिखोगे, यहां पर क्या लिखोगे sir? N at theta 1, N one at theta 1 upon N two at theta 2 equals to, equals to sine की power 4 theta 2 by 2 upon sine की पावर 4, साइन की पावर 4 थीटा 1 बाई 2। अरे क्लियर है क्या? हाँ मास्टर साहब, अब जाके बात समझ आ रही है।
अब जाके बात समझ आ रही है, थोड़ा फील आ रहा है, लग रहा है कि अरे रदरफोर्ड से भी सवाल बन सकता है, बिल्कुल बन सकता है सर। पहला वाला कितना है सर 100, दूसरा वाला कितना है सर निकालना है, इक्वल्स टू साइन की पावर 4 थीटा बाई 2, मतलब साइन 45 डिग्री मतलब वन बाई रूट टू का स्क्वायर करेंगे तो वन बाई टू हो जाएगा, उसका स्क्वायर करेंगे सर वन बाई फोर हो जाएगा। अरे क्लियर है, divided by, divided by sine अपने पास कितना है, अरे क्या कर रहे हैं भैया, साइन थीटा टू नब्बे था, साइन थीटा वन कितना है सर 60 डिग्री, तो साइन 30 हो गया, साइन 30 का वैल्यू वन बाई टू होता है, तो वन बाई टू करेंगे, वन बाई टू करेंगे तो क्या मिल जाएगा, वन बाई टू करेंगे तो क्या मिल जाएगा सर वन बाई टू की पावर फोर। अरे क्लियर है, हाँ सर। तो एन टू थीटा कितना मिलेगा, जो थीटा टू एंगल पे जा रहे हैं, जो 90 डिग्री पे जा रहे हैं, वो कितना मिलेगा सर, ये हमको मिल जाएगा सौ बटे सौ बटे चार। बोलो कितने लोग क्लियर है, दो दूना चार दूना आठ दूना सोलह, चार चौक को सोलह, यस सर सौ बटे चार मतलब कितना सर पच्चीस। अरे बोलो समझ आया क्या, N two eight theta two, बोलो समझ आया क्या, 90 डिग्री पर मुड़ने वाले टोटल 25 पार्टिकल्स होंगे, बोलो समझ आया क्या, अरे बोलो समझ आया क्या, यस या नो में जवाब देना, यस या नो में जवाब देना बच्चों, जल्दी फटाफट बताएंगे, फटाफट बताएंगे भैया, बात समझ आ रही है कि नहीं, फटाफट बताइएगा, जल्दी बताइएगा। यस सर, चलो सर, हाँ भाई चलें, यस सर, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। समझ आ रहा है तो कमेंट बॉक्स में दिल आग बनाइएगा, थोड़ा हमको अच्छा लगेगा, और ये थोड़ा लाइक्स बढ़ाइएगा, साढ़े तीन सौ तक पहुंचाइएगा, ठीक है। हाँ आगा सोनी, चलो भाई बहुत अच्छा, वेरी गुड। अब देखो एक तो डायरेक्टर सवाल 2020 में मेंस 8 जनवरी फर्स्ट शिफ्ट, बोलो हमको करने की जरूरत है क्या, सवाल पढ़ो, कह रहा था graph which depicts the result of Rutherford gold foil experiment with alpha particle is, theta is the scattering angle, y is the number of scattered alpha particles detected, plot such schematic not to scale. बताओ कौन सा आंसर है, अरे बोलो कौन सा आंसर है सर, अरे बताएंगे भैया, बताएंगे भैया कौन सा आंसर है, कौन सा आंसर है, यस या नो में जवाब दो भैया। सर ये टाइगर आपके साथ रहेगा पूरे लेक्चर तक, बहुत बढ़िया, वेरी गुड। चाहिए भी भाई, चाहिए भी भाई, मुझे तुम लोग का सपोर्ट चाहिए, तुम लोग सपोर्ट करोगे तभी तो मैं और अच्छा डिलीवर कर पाऊंगा और मजे से पढ़ा पाऊंगा। कौन सा आंसर हो जाएगा मास्टर साहब? ए आंसर हो जाएगा। अभी तो पढ़ के आए हैं, अभी तो पढ़ के आए हैं, angle of deviation, angle of scattering वाली बात। अच्छा अच्छा, और आ जाओ, हाई सवाल देखो, हाई सवाल देखो, 29 जनवरी फर्स्ट शिफ्ट 2020, 29 जनवरी फर्स्ट शिफ्ट 2020 कह रहा है root D one and root D two are the impact parameter corresponding to scattering angle 60 degree and 90 degree respectively. When alpha particle is approaching gold nucleus, D1 equals to x D2, the value of x is D1 equals to x D2। अरे देख रहे हो रूट D1 जो है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल किसके है? Root D1 is directly proportional to cot theta by 2, theta 1 by 2। तो root D2 is directly proportional to cot theta 2 by 2। अरे बताओ इसका आंसर क्या होगा, बताओ इसका आंसर क्या होगा। थीटा 1 कितना है 60 डिग्री, थीटा 2 कितना है 90 डिग्री। तो मतलब क्या सर, मतलब क्या है? मतलब इतना सा ही है कि root D one upon D two is directly proportional to, हटा दो इक्वल टू लिख दो, कॉट थीटा वन बाई टू मतलब कॉट थर्टी डिग्री। कितना भैया, कितना भैया, ये हमारे पास cot thirty degree divided by cot forty five degree. लो भैया आंसर बता दो जरा, कॉट थर्टी का वैल्यू कितना होता है? मजा आ गया सर पढ़ के, अरे बहुत बढ़िया भाई, थैंक यू भाई, थैंक यू भाई, मैं आपके साथ एंड तक। इसका आंसर बता दो, इसका आंसर बता दो, बहुत बढ़िया, वेरी गुड, क्या बात है, तुम लोग एकदम दिल रख रहे हो, सम्मान रख रहे हो, मौत से पढ़ रहे हो, बट इस समय तुम लोग थोड़ा आंसर स्लो कर रहे हो। मैं कह रहा हूं थोड़ा फास्ट आंसर करो, मैं कह रहा हूं थोड़ा फास्ट आंसर करो, मुझे पता चले कि तुम पेपर पेन लेके बैठे हो, तभी जाकर मजा आएगा, तभी जाकर बातें समझ आएंगी। बोल भाई, बोल भाई, जल्दी बोलेंगे। Under root of D one upon D two that is equal to cot thirty by cot forty five. अरे बोल भाई, अरे बोल भाई, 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 बोल, जल्दी आंसर कर दो। इतना तो नहीं यार, इतना तो नहीं वेट कर सकता मैं, अगर इतना समय लगाओगे तुम लोग तो कैसे मजा आएगा। D one upon D two, देखो भैया यहां पे अपने पास कितना हो जाएगा, root D one upon D two equals to cot thirty का वैल्यू कितना होता है, कॉट थर्टी का वैल्यू कितना होता है, जल्दी बता दो। कॉट थर्टी का वैल्यू सर रूट थ्री होता है, ठीक है, हाँ कॉट थर्टी का रूट थ्री होता है, तो हमारे पास ये हो जाएगा रूट थ्री, कॉट फोर्टी फाइव का वन होता है, तो भैया डी वन इक्वल्स टू कितना हो जाएगा सर थ्री डी टू, मतलब एक्स की वैल्यू कितनी मिल जाएगी सर, एक्स की वैल्यू कितनी मिल जाएगी, अरे थ्री मिल जाएगी यार, थ्री मिल जाएगी भाई। D one equals to x D two ना, कॉट थर्टी का वैल्यू रूट थ्री होता है भैया, टेन थर्टी का वैल्यू वन बाई रूट थ्री होता है, टेन थर्टी का वैल्यू वन बाई रूट थ्री होता है, तो दोनों तरफ स्क्वायर कर देंगे तो D one equal to three D two हो जाएगा, तो एक्स की वैल्यू कितनी मिल जाएगी, एक्स की वैल्यू थ्री मिल जाएगी। चलो बहुत बढ़िया, वेरी गुड भैया, वेरी गुड भैया, यहां तक हमारी कहानी खत्म हो जाती है। किसकी? यहां हमारी कहानी खत्म हो जाती है, यहां हमारी कहानी खत्म हो जाती है रदरफोर्ड के मॉडल की। ड्रॉबैक्स ऑफ रदरफोर्ड मॉडल पढ़े हो ना भैया कि इलेक्ट्रॉन गोल गोल घूम के न्यूक्लियस में चले जाना चाहिए था मैक्सवेल के हिसाब से, लेकिन मैक्सवेल की इस बात को, मैक्सवेल की इस बात को न्यूक्लियस का, न्यूक्लियस का ऐसे गोल गोल घूम के, सॉरी इलेक्ट्रॉन का ऐसे गोल गोल घूम के न्यूक्लियस के अंदर समा जाना, ठीक है, रदरफोर्ड इसको एक्सप्लेन नहीं कर पाए थे कि क्यों ऐसा नहीं होता है, ठीक है। रदरफोर्ड ने यह कह दिया था कि अगर एक्सेलरेटेड चार्ज पार्टिकल है तो वो एनर्जी एमिट करेगा, जैसा कि मैक्सवेल ने कहा है, तो ये इलेक्ट्रॉन एनर्जी एमिट करना चाहिए, और अगर ये करेगा तो इसकी एनर्जी घटती जाएगी, तो घटते घटते ये न्यूक्लियस के अंदर जाकर समा जाएगा, लेकिन ऐसा होता नहीं था, जिसको एक्सप्लेन नहीं कर पाए रदरफोर्ड भाई साहब, और अगर नहीं एक्सप्लेन कर पाए तो फेल हो गए। लो दूसरा क्या है, ये एब्जॉर्प्शन एमिशन स्पेक्ट्रम को भी नहीं एक्सप्लेन कर पाए थे, ठीक है, यही दो रदरफोर्ड के ड्रॉबैक्स थे। अब इसके बाद एक महान साइंटिस्ट आता है जिसका नाम होता है बोर, और ये क्या करता है, ये फालतू के तीन पॉस्टुलेट्स देता है, फालतू के तीन पॉस्टुलेट्स देता है जो हाइड्रोजन लाइक एटम्स के लिए, हाइड्रोजन और हाइड्रोजन लाइक एटम्स के लिए वैलिड होते हैं। उसको बहुत ध्यान से पढ़िएगा, यहीं से सवाल ज्यादा बन के आएगा। यही एक हिस्सा है एटम का जिसको आपको बहुत अच्छे से पढ़ना है और बहुत डिटेल में पढ़ाएंगे, एकदम सिखा के बताएंगे सब कुछ, एकदम ऐसा पढ़ाएंगे कि जैसे मास्टर घर आके पेपर पेन लेके अपने आप पढ़ा रहा है टेबल के ऊपर बैठ के, ठीक है।
अरे कुछ खास जरूरी नहीं है यार, सवाल वाल नहीं आता, ड्रॉबैक्स वॉबैक्स से सवाल नहीं आता, वह पढ़ लेना ड्रॉबैक्स केवल, ठीक है। चलो इधर देखो, बोर्स एटॉमिक मॉडल क्या है। बोर्स एटॉमिक मॉडल में तीन पॉस्टुलेट हैं। पहला पॉस्टुलेट क्या है बताओगे क्या? पहला पॉस्टुलेट क्या है? पहला पॉस्टुलेट कहा कि अरे भैया सेंटर पे न्यूक्लियस है, रदरफोर्ड भाई साहब ने यह बात सही कही है, लेकिन जो इलेक्ट्रॉन होता है वो एक फिक्स ऑर्बिट में गोल गोल घूमता है, और अगर फिक्स ऑर्बिट में गोल गोल घूम रहा है मतलब उसके सेंट्रीपिटल फोर्स और सेंट्रीफ्यूगल फोर्स दोनों बैलेंस है। तो इस इलेक्ट्रॉन के ऊपर एक इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स लग रहा है सेंट्रीपिटल, और बाहर की तरफ लग रहा है एक एमवी स्क्वायर बाई आर, ठीक है। तो इन्होंने कहा कि भैया न्यूक्लियस है तो इसके ऊपर चार्ज प्लस जेड ई है, न्यूक्लियस है तो चार्ज कितना है सर, प्लस जेड ई है। तो फर्स्ट पॉस्टुलेट कहता है कि electrostatic force that is K Z E square upon R square, K Z E square upon R square मतलब radius of the, radius of the orbit का स्क्वायर, ये किसके बराबर होगा सर? ये बराबर होगा M V square by R के। स्मॉल आर ही लिख लो, स्मॉल आर ही लिख लो। पहला पॉस्टुलेट यही था, पहला पॉस्टुलेट यही था, फर्स्ट पॉस्टुलेट कि इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स जो है वो सेंट्रीपिटल फोर्स है और M V square by R जो है वो सेंट्रीफ्यूगल फोर्स है। कितने लोगों को यह बात पता है? जो पढ़ना जरूरी उसको सर से ना पढ़े तो रह जाता है अधूरी सही बोलो ना सर, अधूरा सही बो, अधूरी सही बोलो ना सर। क्या भाई, जो पढ़ना जरूरी है उसको सर से, सिर से ना पढ़े, क्या कह रहे हो, क्या कह रहे हो रौनक भाई? जितना मैं पढ़ा रहा हूं उतना पढ़ लो, बहुत है। जितना नोट्स में पढ़ा रहा हूं उतना पढ़ लो। हाँ, जो थ्योरी लिखा हुआ है उसको बस एक बार ऐसे गो थ्रू कर लेना, दिमाग में आ जाएगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं, ठीक है। हाँ चलो भैया, फर्स्ट पॉस्टुलेट हो गया। सेकंड पॉस्टुलेट क्या हुआ? सेकंड पॉस्टुलेट निकल कर आया, सेकंड पॉस्टुलेट निकल कर आया कहां से? सेकंड पॉस्टुलेट निकल के आया मैक्सवेल की इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव थ्योरी से। उसने कहा, उसने कहा था कि इलेक्ट्रॉन्स अगर ऑर्बिट में गोल गोल घूम रहे हैं तो वो क्यों नहीं एनर्जी लूज कर रहे हैं? तो बोर ने उसको समझाया कि ना एनर्जी लूज करने के पीछे कारण है कि ये जिस ऑर्बिट में है उतने नंबर की स्टैंडिंग वेव बना रहे हैं, जिस ऑर्बिट में है उतने नंबर की स्टैंडिंग वेव बना रहे हैं। स्टैंडिंग वेव का मतलब समझ रहे हो कि एक वॉल ये, एक वॉल ये, बीच में रस्सी, और ये वॉल्स कैसी है? हंड्रेड परसेंट इलास्टिक, मतलब ये कोई एनर्जी एब्जॉर्ब नहीं करेंगे, एकदम रस्सी टाइटली बंधी है, आप उसको ऐसे वाइब्रेट करके छोड़ दो, क्या होगा? वो वाइब्रेशन उसे उस, उस रस्सी के अंदर कंटिन्यूअसली बना रहेगा इनफाइनाइट समय तक, अगर दीवार कोई एनर्जी एब्जॉर्ब नहीं कर रही है तो, और वो रस्सी कंटिन्यूअसली वाइब्रेट करती रहेगी। यही कहा इलेक्ट्रॉन के अंदर कि हाँ ठीक है, इलेक्ट्रॉन गोल घूम रहा है, एक्सेलरेटेड इलेक्ट्रॉन है, ये एनर्जी प्रोड्यूस करेगा, लेकिन वो एनर्जी उसके ऑर्बिट में बंधी रहेगी, ऑर्बिट से बाहर नहीं जाएगी, और बाहर नहीं जाएगी तो भाई साहब, बाहर नहीं जाएगी तो भाई साहब वो कैसी एनर्जी होगी? जो एक फिक्स ऑर्बिट में चैनलाइज होगी, और बाद में जाकर इसी को हम कहते हैं, इसी को हम पढ़ते हैं energy of electron in their orbits. अरे समझ रहे हो क्या? यस सर, चलो सर बहुत बढ़िया सर।
तो इससे क्या कॉन्सेप्ट निकाला? इससे कॉन्सेप्ट निकाला, इससे कॉन्सेप्ट निकाला कि भैया ये पूरी लेंथ कितनी है सर? पूरी लेंथ सर टू पाई आर है। टू पाई आर में, टू पाई आर में कितना, कितना वेवलेंथ बन रहा है? अगर ये एनथ ऑर्बिट है तो इसमें जो बनेगा वो एन लैम्डा बनेगा। अरे क्लियर है, एन लैम्डा वेव्स बनेंगी। लैम्डा क्या होता है? Distance between crest and crest. अरे समझ रहे हो क्या? तो अगर फर्स्ट ऑर्बिट है तो एक वेव बनेगी, एक स्टैंडिंग वेव बनेगी, सेकंड ऑर्बिट है तो दो, थर्ड ऑर्बिट है तो तीन, फोर्थ ऑर्बिट है तो फोर, ये एन लैम्डा। अच्छा लैम्डा देखो यहां से ध्यान से सुनना, two pi r lambda equals to क्या लिखा जा सकता है सर? एच बाई पी। क्या लिखा जा सकता है भैया? Lambda equals to H by P लिखा जा सकता है, क्योंकि पार्टिकल का, पार्टिकल का वेव नेचर और पार्टिकल नेचर कैसे एसोसिएट होता है उसके लिए lambda equals to H by P लिख दिया किसने? ये लिख दिया हमारे बोर साहब ने। और फिर कहा कि टू पाई आर में एन एच बाई पी की जगह आप लिख सकते हैं एमवी। क्या लिख सकते हैं? एमवी। अब एमवीआर को इधर ले आइए, टू पाई को नीचे लेकर जाइए। सेकंड पोस्टुलेट में कहा कि एमवीआर जो होगा वो किसके बराबर होगा मित्र? वो बराबर होगा हमारे पास N H by two pi के, where N is the number of orbit, N is the number of orbit. बोल अगर फील आया, मास्टर ने तुझे दिमाग में सेट करवाया, तो थोड़ी तो मास्टर की तारीफ बनती है यार। थर्ड पोस्टुलेट, थर्ड पोस्टुलेट क्या है? थर्ड पोस्टुलेट क्या है? चलो भैया थर्ड पोस्टुलेट क्या है? सेकंड पोस्टुलेट का फील आया कि नहीं आया? यस या नो में जवाब देना, यस या नो में जवाब देना। अगर ये एनथ ऑर्बिट में है तो इसका रेडियस, इसका सरकमफ्रेंस कितना होगा? Two pi are. इस सरकमफ्रेंस के अंदर इसमें कितनी वेव्स बनेंगी सर? एन। तो एक वेव का वेवलेंथ कितना है? लैम्डा। तो एन वेव्स का कितना होगा? N lambda. वो किसमें बन रही है? इसी टू पाई आर के सरकमफ्रेंस में बन रही है। तो two pi r equals to N lambda, lambda equals to sir H by P, P की जगह सर एम वी, मतलब M V R equals to N H by two pi. बोलो मित्र बात समझ आई क्या? M V R equals to N H by two pi, Maxwell की थ्योरी को उठाया और अपना सेकंड पोस्टुलेट बनाया और ये धड़ल्ले से काम कर गया। ठीक है भाई, ठीक है भाई, ठीक है भाई, yes sir, yes sir, yes sir, yes sir. चलो सर बहुत बढ़िया। थर्ड पोस्टुलेट में यह कहा गया कि भैया एब्जॉर्प्शन एमिशन स्पेक्ट्रम हो रहा था जिसमें एक्साइटेशन और डी एक्साइटेशन ऑफ इलेक्ट्रॉन की बात करी जा रही थी, तो इसने उसको भी एक्सप्लेन कर दिया, इसने उसको भी एक्सप्लेन कर दिया। क्या कहा कि भैया जो इलेक्ट्रॉन एक्साइट हो रहा है और डी एक्साइट हो रहा है, तो वो जो फोटोन एब्जॉर्ब कर रहा है या जो फोटोन वो दे रहा है, बात समझ आ रही है, उसकी जो एनर्जी है वो क्या है? एच सी बाई लैम्डा, वो बराबर है E initial minus E final के, E initial minus E final के, या आप कह लो बड़ी एनर्जी माइनस छोटी एनर्जी के।
बड़ी एनर्जी माइनस छोटी एनर्जी के। वैसे तो अपन पोस्टुलेट लिख रहे हैं तो फॉर्मेशन में ही लिखते हैं E initial minus E final. अरे क्लियर है। अगर ये वैल्यू पॉजिटिव आई, अगर ये वैल्यू पॉजिटिव आई तो उसने इतनी एनर्जी का फोटोन दिया। अगर ये वैल्यू नेगेटिव आई, अगर ये वैल्यू नेगेटिव आई तो भैया इतनी एनर्जी का फोटोन लिया। अरे क्लियर है क्या? अगर सोचो, समझो, अगर ये पॉजिटिव आया, समझना, अगर ये वैल्यू पॉजिटिव आई मतलब इनिशियल ज्यादा और फाइनल कम, पॉजिटिव आया मतलब, मतलब क्या हुआ सर? मतलब एमिशन हुआ। किसका सर? एमिशन किसका हुआ sir? Emission of photon takes place. ओ भाई साहब, और भैया अगर ये नेगेटिव आया, अगर ये नेगेटिव आया मतलब क्या हुआ? Absorption. A B S O R P T I O N. Master की अंग्रेजी कमजोर नहीं है, कभी कभी गड़बड़ा जाता है, ठीक है। अभी जी सर मेरा भी नाम लिखा लो। अच्छा तेरा भी नाम लिखा ले, रखेगा अब लास्ट तक। नमन सर मेरा भी नाम लिख लो। अरे क्या बात है, तुम्हारा नाम याद रहेगा भैया। जय बीएन सर की, समझ गए, क्लियर। आज तक सीधे फॉर्मूला लिखते थे। अच्छा कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, बहुत बढ़िया, ठीक है चलो। तो ये अपने पास delta E equals to H C by lambda हो गया, E initial minus E final हो गया। अब इसी दोनों पोस्टुलेट की मदद से, मतलब तीनों पोस्टुलेट्स की मदद से हम पूरे भोर की एनालिसिस कर डालेंगे, ऐसी ऐसी बात दिखा देंगे जो आज के पहले आप देखे नहीं होंगे, और तब आपको जाते जाते एहसास हो जाएगा कि मास्टर आपके लिए कितना एफर्ट लगाता है। समझ रहे हो, समझ रहे हो? Yes sir, yes sir, yes sir, yes sir. Ayush Kumar कह रहे हैं मेरा भी नाम लिख लो, जय हिंद। क्या बात है भाई, तुम लोग सब नाम लिखवा रहे हो यार, मतलब क्या मतलब चाहते हो क्या तुम लोग आज इकहत्तर मतलब बारह एक बजे तक तुम सब के सब रुकने वाले हो क्या? अगर बारह एक बजे तक रुक के दिखा दो मैं मान लूंगा कि हाँ भैया मेरा पढ़ाना धन्य हो जाएगा यार। मुझे फर्क नहीं पड़ता कि मेरी स्क्रीन पे एक हजार है, दस हजार है, दो हजार है। मैं चाहता हूं कि ये जो मेरा एवरेज व्यू ड्यूरेशन है ना, ये बना रहे कि मेरा बच्चा जब मुझे देखने आ रहा है ना तो वो हटके ना जाए मेरी स्क्रीन के सामने से। और वॉच टाइम्स का क्या है यार, अभी तो, अभी तो हम दौर अपना शुरू किए हैं, अभी आने दो JEE mains एडवांस का एग्जाम, फिर दिखाएंगे वीएन राय क्या है, ठीक है। चलिए आइए, एकदम धज्जियां उड़ा के रख देंगे फिजिक्स का, आपके दिमाग के अंदर सेट करवा के रख देंगे, आप चिंता मत करिए, बस मन लगा के पढ़ते रहिए, ठीक है। क्लास कब एंड होगा? रॉबर्ट असद कह रहे हैं, रॉबर्ट असद, क्लास हमको खुद नहीं पता कब एंड होगा, जब तक पूरा पढ़ा नहीं लेंगे तब तक छोड़ेंगे नहीं, ठीक है। अभिजीत वाघ में रहा, याद कर लिया बेटा, याद कर लिया, तेजस नाम बैच में था, हाँ हाँ समझ गया, समझ गया भाई, समझ गया भाई, याद है, चला जा, इतना नहीं भूलता हूं मैं। चलो भैया, बोर्स एटॉमिक मॉडल पे हम पीएचडी करना शुरू करते हैं, धीरे धीरे पढ़ना शुरू करते हैं और कहानी को और स्टोरी को अपने दिमाग में बिठाते चले जाते हैं। सबसे पहली बात आती है रेडियस ऑफ ऑर्बिट। क्या भैया? Radius of orbit. चलो भाई बहुत बढ़िया, बहुत फटाक से चलेंगे, फटाक से सीखेंगे और आगे बढ़ जाएंगे। रेडियस ऑफ ऑर्बिट क्या है कि सर आपके पास ये सेंटर पे एक न्यूक्लियस है, इस न्यूक्लियस के चारों तरफ इलेक्ट्रॉन आपका गोल गोल घूम रहा है, इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स से बैलेंस है।
ये इलेक्ट्रॉन कौन से फोर्स से बैलेंस है सर? इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स से बैलेंस है। बाहर फोर्स क्या लग रहा है सर? बाहर force mv square by R लग रहा है। इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स कितना लग रहा है sir? K Z E square upon R square that is equal to mv square by R. इस आर से ये स्क्वायर कट जाएगा तो K Z E square by R जो होगा ये बराबर हो जाएगा एम वी स्क्वायर के। मतलब अब हम क्या करें सर, अब हम क्या करें सर, अब हमको हमारे पास ना तो हमको आर पता ना तो हमको वी पता। ये हमारे पास इक्वेशन वन हो गया। अब हम कह रहे हैं सेकंड पोस्टुलेट यूज करो। सेकंड पोस्टुलेट क्या होता है सर? सेकंड पोस्टुलेट होता है M V R equals to N H by two pi. M V R equals to N H by two pi. हम कह रहे हैं यहां से वी की वैल्यू निकाल दो, चाहे आर की वैल्यू निकाल दो, आर की वैल्यू निकाल दो कि वी की वैल्यू निकालोगे, वी की वैल्यू निकाल दो। यहां से क्या हो जाएगा sir? N H by two pi M R, N H by two pi M R. अच्छा सर, अच्छा सर, बहुत बढ़िया सर। लो भैया M V R equals to क्या लिख दिए, यहां से वी की वैल्यू निकाले तो N H by two pi M R लिख दिए और इस वैल्यू को उठा के यहां पर रख दिए, ये हमारे पास इक्वेशन बी हो गया। जब इस वैल्यू को उठा के यहां रखे तो जानते हो क्या मिला? K Z E square upon R equals to M into V की जगह क्या हो जाएगा sir? N square H square divided by divided by two pi M, two pi, two pi कितना हो जाएगा सर? फोर पाई हो जाएगा। तो ये हमारे पास हो जाएगा four pi square M square R square और इस आर से ये स्क्वायर कट जाएगा, इस आर से ये स्क्वायर कट जाएगा। और जब आप इस आर को यहां लेकर आओगे तो ये आपके पास कितना हो जाएगा सर? ये हो जाएगा एम एच स्क्वायर, ध्यान से देखना एम एच स्क्वायर, ठीक है, अपॉन यहां पर कितना हो गया four pi square K Z E square M square. अरे क्लियर है, के जेड ई स्क्वायर। तो देखो जेड को बाहर कर ले रहे हैं, M H square four pi square K E square M square और ऊपर से एन स्क्वायर बाहर कर लिया, नीचे से जेड बाहर कर लिया। अरे क्लियर है क्या? अरे क्लियर है क्या? ये आपके पास रेडियस का फॉर्मूला हो गया, जिसको मैं कह रहा हूं कि याद करने की कोई जरूरत नहीं है। जेई मेंस ने कभी भी फॉर्मूले से सवाल नहीं पूछा है। अगर फिर भी आपको याद करना है तो आप इसका जनरल फॉर्मूला याद करेंगे। देखिए मास ऑफ इलेक्ट्रॉन कांस्टेंट है, एच प्लैंक्स कांस्टेंट है, फोर कांस्टेंट है, पाई कांस्टेंट है, के कांस्टेंट है, ई कांस्टेंट है, एम कांस्टेंट है, सब के सब कांस्टेंट है। और इन सब का एक रिजल्ट आता है 0.529 N square by Z angstrom. क्या होता है? 0.529 N square by Z angstrom. क्या है भैया? ये सब किसके लिए वैलिड है? ये पूरा बोर्स एटॉमिक थ्योरी और ये जो पोस्टुलेट पढ़े हो, ये पूरा पोस्टुलेट, अरे इधर आ रहे भैया, ये पूरा पोस्टुलेट किसके लिए वैलिड है? ये बस हाइड्रोजन और हाइड्रोजन लाइक एटम्स के लिए वैलिड है और किसी के लिए भी ये काम नहीं करता है। बस किसके लिए काम करेगा? हाइड्रोजन और हाइड्रोजन लाइक एटम्स। अब हाइड्रोजन और हाइड्रोजन लाइक एटम्स क्या है समझना।
केवल हाइड्रोजन नहीं, हाइड्रोजन लाइक एटम है, इसी वजह से एन और जेड आ रहा है। तो हाइड्रोजन और हाइड्रोजन लाइक एटम क्या होता है? हाइड्रोजन और हाइड्रोजन लाइक एटम क्या होता है सर? हाइड्रोजन या हाइड्रोजन लाइक एटम की बात करते हैं तो ऐसे एटम्स जिनके आउटर ऑर्बिट में कितना इलेक्ट्रॉन हो, आउटर ऑर्बिट में कितना इलेक्ट्रॉन हो सर? आउटर ऑर्बिट में एक इलेक्ट्रॉन हो, आउटर ऑर्बिट में एक इलेक्ट्रॉन हो, इनको क्या बोलते हैं सर? इनको बोलते हैं हाइड्रोजन और हाइड्रोजन लाइक एटम। अरे क्लियर है क्या? जैसे अपने पास क्या हो गया, अपने पास क्या हो गया, हाइड्रोजन हो गया, एच ई प्लस हो गया सर, एल आई टू प्लस हो गया, और बेरिलियम होता है बी ई थ्री प्लस होता है, यही होता है हाइड्रोजन, हीलियम, लिथियम, बेरिलियम, यही चार होते हैं भैया। सो सॉरी मैं क्वेश्चन कर रहा था और भूल गया था, तो ये बता कहीं तक कहां तक पहुंचे आप? अभी जस्ट शुरू किए हैं भैया, अभी बोर्स एटॉमिक मॉडल शुरू किए, ठीक है। Your mat Naman, okay bro, चलो आ जाओ। हाँ भैया चलो भैया चलो भैया आ जाओ आ जाओ आ जाओ। मेरा और नमन प्रोटॉन बैच थे, बीचे बीचे टॉपर हमारा सिलेक्शन हुआ तो याद कर लो नाम हमारा सर। अच्छा भाई, अरे याद कर लेंगे, कोई बात नहीं कोई बात नहीं, प्रोटॉन बैच से सिलेक्शन होगा बिल्कुल याद रखेंगे भाई, याद रखेंगे, पार्टी देंगे, हजार के अंदर रैंक ले तो आईफोन भी देंगे, बोले हम प्रोटॉन बैच में देंगे, फोर्टीन देंगे, एकदम लेटेस्ट आईफोन। चलो भाई चलो भाई आ जाओ मित्र, ये आईडी इनके सबके आउटर ऑर्बिट में कितने इलेक्ट्रॉन है सर? आउटर ऑर्बिट में एक इलेक्ट्रॉन है। अरे भैया ले, रेडियस का कहानी अपने पास क्लियर हो गया। अब दूसरा हम तुमसे पूछ ले रहे हैं वेलोसिटी बता दो। लो भैया अगर हमसे वेलोसिटी पूछ लिया जाएगा, बहुत अच्छे से ध्यान दिए रहना। अच्छा एक बात और मैं तुमको यहां पे मेंशन करा रहा हूं, उस बात का ध्यान देना कि यहां जो रेडियस होता है ना वो मास पे डिपेंड करता है। रेडियस जो है वो मास ऑफ इलेक्ट्रॉन पे डिपेंड करता है, रेडियस मास ऑफ इलेक्ट्रॉन पे डिपेंड करता है, इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है, मास ऑफ इलेक्ट्रॉन के इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है, R is inversely proportional to mass of electron. काहे याद करा रहा हूं अभी बताऊंगा, काहे याद करा रहा हूं अभी बताऊंगा, ठीक है। अब आ जाओ रफ्तार पे आ जाओ, वेलोसिटी पे आ जाओ। जब वेलोसिटी पे आओगे, जब वेलोसिटी पे आओगे तो वेलोसिटी इक्वल्स टू क्या सर? स्पीड। वेलोसिटी नहीं लिखते हैं, स्पीड लिखते हैं, क्योंकि डायरेक्शन तो कंटिन्यूअसली चेंज हो रही है। तो जब स्पीड ऑफ इलेक्ट्रॉन की बात करिएगा, जब स्पीड ऑफ इलेक्ट्रॉन की बात करिएगा मित्र, तो देखिएगा भैया, क्या भैया स्पीड ऑफ इलेक्ट्रॉन की बात करेंगे तो स्पीड ऑफ इलेक्ट्रॉन में क्या रिजल्ट निकल के आता है सर? हम जानते हैं M V R equals to N H by two pi. देखो तो जरा, अच्छा ध्यान से देखना, आर की वैल्यू हम क्या निकाले हैं? आर की वैल्यू हम निकाले हैं sir H square upon four pi square K square M into N square by Z. क्या निकाले हैं sir? H square upon four pi K E square, four pi K E square M into N square by Z. अरे यही तो निकाले हैं, क्या बात है मास्टर साहब, बहुत तेज मेमोरी है आपकी। अरे देख ले भाई सही लिखा हूं कि गलत लिखा हूं। H square upon four pi square K E square into M into N square by Z. Master ने जो लिखा है एकदम परफेक्ट सही लिखा है, H square upon four pi K E square M into N square by Z. यहां देख इस एम से ये एम कट जाएगा, इस m से ये m cut जाएगा। बहुत इंपॉर्टेंट बात अभी सिखाएंगे लेक्चर के लास्ट में, उससे JEE mains ने पिछले से पिछले साल सवाल पूछे थे, बढ़िया सवाल पूछे थे, बात समझ रहे हो, तो उसका पता रहना बड़ा ज्यादा जरूरी है। देखना यहां पर अगर तुम देखोगे, यहां पर अगर तुम देखोगे इस n से ये n cut जाएगा, ओहो हो ओ स्क्वायर कट जाएगा। सर v की वैल्यू अपने पास कितनी आ जाएगी? अरे इस प्लैंक कांस्टेंट से स्क्वायर कट जाएगा। अच्छा सर, अच्छा सर, इस टू पाई से ये टू कट जाएगा, भाई कुछ बचा ही नहीं, सब तो कट जा रहा है यार। तो v की वैल्यू कितनी हो जाएगी? V की वैल्यू कितनी हो जाएगी सर? ये अपने पास हो जाएगा two K E square, two K E square. अच्छा इधर कुछ बचा नहीं, एन एच कट गया सर, वन हो गया, तो ये हो गया two K E square divided by H square. अच्छा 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 भैया, two K E square divided by two, अरे अरे थैंक यू यार, टू के ई स्क्वायर। देखो भैया टू के ई स्क्वायर इधर चला गया, अच्छा z इधर चला गया, अच्छा यहां से क्या हो गया, डिवाइडेड बाई, डिवाइडेड बाई ये अपने पास h हो गया, multiplied by z by n हो गया। बोल भाई बात हम सही लिखे हैं क्या? बोल भाई बात हम सही लिखे हैं क्या? यस या नो में जवाब देना। क्या यहां तक जो लिखे हैं ये बात पूर्ण रूप से सही है कि नहीं है? जल्दी बता दो, जल्दी बता दो, जल्दी बता दो। अनुज दीक्षित कह रहे हैं सर ब्रेक मिलेगा। भैया मेरी क्लास में ब्रेक नहीं होता, मेरी क्लास में ब्रेक नहीं होता है सर, ब्रेक नहीं होता है, ब्रेक मत मांगिए, हम ब्रेक ब्रेक नहीं देते हैं, ठीक है। सीधे परमानेंट ब्रेक लगाएंगे सेशन खत्म होने के बाद, क्योंकि हमको तो खाने के लिए आया है, हमको तो खाने के लिए आया है, ठीक है sir. Yes sir, yes sir, चलो सर बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। देखो हमारे पास तो खाने के लिए आ गया है, ब्रेक नहीं मिलेगा, पढ़ते रहना। अभी हम खाएंगे भी और पढ़ाएंगे भी। जब हम इसको सॉल्व करते हैं तो ये हमारे पास क्या आता है, two point one eight into ten to the power six Z by N, ten to the power six Z by N. इतनी रफ्तार से इलेक्ट्रॉन जो है वो ऑर्बिट में गोल गोल घूमता है। हाँ बहुत बढ़िया, सब साथ में रहेंगे, क्या बात है, क्या बात है, बहुत बढ़िया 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 बढ़िया। चल भाई, चल भाई, चलो भाई, बहुत अच्छा बच्चों, बहुत बढ़िया, बहुत मजा आ रहा है यार तुम लोगों के साथ पढ़ा के, यार तुम लोगों को पढ़ा के, सीरियसली मैं बता रहा हूं, I am feeling blessed right now कि मैं तुम जैसे बच्चों को पढ़ा रहा हूं यार, सही बता रहा हूं यार। और अगर तुम लोग सेलेक्ट हुए तो मेरा नाम जरूर याद रखना, नाम मत भूलना भाई, बताना जरूर कि बाबा ब्रह्मानंद राय से पढ़े थे तो उसका कुछ तो फायदा हुआ है, मास्टर का पढ़ाया कुछ तो दिमाग में आया। यस सर, यस सर, चलो सर, बहुत बढ़िया भैया, बहुत बढ़िया भैया, क्या बात है, क्या बात है, कुछ तो काम की चीज आई है। हम्म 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 हम्म, हम्म, ठंडा हो गया यार। चलो आ जाओ, देखो सर पांच सौ रुपए फोन पे मार दो ना हमारे लिए सर। अच्छा बेटा, तुम्हारे अकेले थोड़ी हो तुम, सबको अगर सबको मेरे पैसे देने से, मेरे पांच सौ रुपए देने से सबको समोसा मिल जाता तो मैं भी खिला देता, लेकिन क्या करूं, ऐसा हो नहीं पाएगा। चलो भाई देखो, V equals to two point one eight into ten to the power six Z by N होता है अपने पास। और एक बात हम देखे हैं कि V जो है, V जो है, एक बात ध्यान से देखना, V जो है वो मास पर डिपेंड नहीं करता है, V मास पर डिपेंड, मास पर डिपेंड नहीं करता है। क्या मास्टर साहब, V जो है वो मास पर डिपेंड नहीं करता है। अरे बोलो बात समझ आ रही है क्या? इस बार जेई संकल्प भारत के साथ, क्या बात है लावण्य, बहुत बढ़िया बच्चा। चलो अरे भाई, V जो है वो मास पर डिपेंड नहीं करता है, V अपने पास क्लियर हो गया। अब इसके बाद अगला हिस्सा बचता है हमारे पास energy of, energy of electron, energy of electron. चलो भैया देखो, जब हम बात करेंगे एनर्जी ऑफ इलेक्ट्रॉन का, देखना सुनना अच्छे से, एनर्जी ऑफ इलेक्ट्रॉन क्या होता है सर? सर तीन एनर्जी होती है, एक काइनेटिक, एक पोटेंशियल और एक टोटल। तो देखो भैया, अगर हम कह रहे हैं, अगर हम कह रहे हैं कि ये हमारा ऑर्बिट है, यहां हमारा न्यूक्लियस है और मेरा न्यूक्लियस जो है वो इस इलेक्ट्रॉन के चारों तरफ गोल गोल घूम रहा है। अगर मेरा इलेक्ट्रॉन जो है वो न्यूक्लियस के चारों तरफ गोल गोल घूम रहा है, न्यूक्लियस में चार्ज कितना है सर? जेडी, तो कैसे गोल घूम रहा है सर? इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स की वजह से। क्या होता है sir? K Z E square upon R square, K Z E square upon R square that is equal to M V square by R. और हम कह रहे हैं कि आर से इसको काट दो, ये तुम्हारे पास हो जाएगा <clears throat> K Z E square by R that is equal to M V square. हम कह रहे हैं दोनों तरफ वन बाई टू से मल्टीप्लाई कर दो, वन बाई टू से मल्टीप्लाई करोगे तो ये तुम्हारे पास क्या आ जाएगा? काइनेटिक एनर्जी। अच्छे से समझना, काइनेटिक एनर्जी कितना हो जाएगा sir? K Z E square by two R हो जाएगा। ये हमारे पास इक्वेशन ये हो गया। अच्छा पोटेंशियल एनर्जी देखो तो K Q one Q two by R. Sir यहां चार्ज प्लस जेड ई है और यहां चार्ज माइनस ई है, यहां चार्ज प्लस जेड ई है और यहां चार्ज माइनस ई है। ओहो हो, तो पोटेंशियल एनर्जी कितना हो जाएगा sir? K Q one Q two by R. K Q one कितना है? क्यू वन कितना है सर? क्यू वन है जेड ई, क्यू टू कितना है सर? माइनस ई, गैप कितना है सर? आर। तो पोटेंशियल एनर्जी अपने पास हो गया minus K Z E square by R. अच्छा सर ये हो गया बी। और इसके बाद तीसरी सिचुएशन आती है टोटल एनर्जी की। टोटल एनर्जी क्या होगा sir? Kinetic energy plus potential energy. और जब टोटल एनर्जी लिखेंगे तो minus one upon two K Z E square by R आ जाता है। देखो अरे भैया इसको और इसको ऐड करोगे तो total energy minus one upon two K Z E square by R आ जाएगा। <coughs> बोलो समझ आया क्या? अरे बोलो समझ आया क्या? अब सोच, अब सोच बेटा, ये आर किसके डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है? ये आर किसके डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है सर? ये आर तो प्रोपोर्शनल है sir N square by Z के।
और इस आर की वैल्यू भी मैं जानता हूं। और अगर मैं इस पूरी एनर्जी को इलेक्ट्रॉन वोल्ट के टर्म में लिखना चाहूं, इस टोटल एनर्जी को मैं इलेक्ट्रॉन वोल्ट के टर्म में लिखना चाहूं, तो मैं बिना समय बर्बाद किए हुए आपको डायरेक्टली बता देता हूं कि टोटल एनर्जी जो होता है वो कितना होता है, minus thirteen point six Z square upon N square electron volt. ये आपके पास टोटल एनर्जी होती है। सर काइनेटिक कितना होगा? सर काइनेटिक एनर्जी कितनी होगी? टोटल एनर्जी तो ठीक है, आप हमको काइनेटिक एनर्जी बता दो, आप हमको काइनेटिक एनर्जी बता दो। तो हम कह रहे हैं मास्टर साहब काइनेटिक एनर्जी में कौन बवाल है, वो तो सिंपल सी बात है। देखो तो, देखो तो जरा यहां पे काइनेटिक एनर्जी और पोटेंशियल एनर्जी के टोटल एनर्जी के एक्सप्रेशन में कितना अंतर है। यहां माइनस है और यहां प्लस है, यहां माइनस है और यहां प्लस है। ले भैया, तो हम कह रहे हैं लिख दो प्लस में 13.6 Z square upon N square electron volt. अच्छा पोटेंशियल एनर्जी क्या होगा? पोटेंशियल एनर्जी क्या होगा? पोटेंशियल एनर्जी क्या होगा? इसमें से इसको घटा दो, तो 13.6 में से 13.6 घटाओगे, माइनस 13.6 में से 13.6 घटाओगे तो क्या ये 27.2 मिल जाएगा? हाँ sir, 27.2 Z square upon N square electron volt negative में मिल जाएगा। और अगर ये सारी बातें समझ आ रही हैं तो बोल दो भैया कमेंट बॉक्स में क्या, कमेंट बॉक्स में क्या, भारत माता की जय। अरे ठीक है, अरे यार हर्ष तू पढ़ाने दे यार भाई, ऐसे मत बोला कर यार, क्लास और कितनी देर, इतनी जल्दी अभी थक गया यार, अभी 5 घंटे भी नहीं हुए और इतनी जल्दी कह रहा और क्लास कितनी देर, पगला है क्या? अभी पूरा न्यूक्लियाई बाकी है, पूरा अपने पास सेमीकंडक्टर्स बाकी है, इतनी जल्दी रोगे तो कैसे बात बनेगी यार। थोड़ा जाग के, थोड़ा फोकस के साथ, थोड़ा मन लगा के पढ़ो। अरे बोलो यार, I am a vegetarian boy.
कोई नहीं, फ्रूट चाट दे तो आराम से कर।
अरे यही तो चाहिए था सर, ये ले जाओ।
इंटरवल भी है।
आ, आ। हम्म।
हाँ हाँ
मैं तो रोल खा रहा हूं यार, सुबह से ना क्या बुला लो क्लास में थोड़ी देर आ एंटरटेन करो। हम्म?
जोर से बोलो भारत माता की जय। क्या बात है, क्या बात है, क्या बात है भाई। सर आज सेमीकंडक्टर भी होगा क्या? यस, सेमीकंडक्टर भी होगा, लॉजिक गेट्स भी होगा, सब कुछ होगा। अरे सुभाष सर आइए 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 सर आइए, बहुत बढ़िया सर, मजा आ रहा है सर, बच्चे बहुत मेहनत बहुत एफर्ट्स के साथ पढ़ रहे हैं सर।
क्या हाल है भाई? अरे भाई साहब एफर्ट तो मुझे लगता है सर करना भी चाहिए। जब हम हम कर रहे हैं ना, नहीं बिल्कुल बिल्कुल सर, मैं तो यही कह रहा हूँ बच्चों से, आपके सामने मेहनत करता हुआ आदमी दिख रहा है यार, मुझे तो देख के मोटिवेशन आ रहा है। मैं बाहर बैठ के देख रहा हूँ कि भाई सब सही चल रहा है, बढ़िया चल रहा है एकदम, बिल्कुल फुल एनर्जी। इनमें एनर्जी की कमी नहीं मिलेगी तुम्हें। यूपी के यूपी के टीचर है भाई, ये ये नहीं दबने वाले हैं भाई साहब। और बताओ कैसा चल रहा, मजा आ रहा है एकदम? अब अब टॉपिक आ रहा है ना तगड़े तगड़े एकदम, सब कुछ कलेक्शन में मिल रहा है तुम्हें। बिल्कुल यार देखो, कम टाइम को देखते हुए ये सब प्लानिंग की जाती है, ठीक है, कि बच्चों को कितना ज्यादा से ज्यादा दे सकते हैं। हाय तेजस, हाय हाय बेटा, सब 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 लगे हुए हैं भाई। हाय कनिष्क, हाय हर्ष, ज्योतिरादित्य, बिल्कुल बिल्कुल, भारत माता की जय। ये ये सही चला है सर एकदम बिल्कुल। मैं आ रहा हूं ना वेंसडे को आ रहा हूं मैं, मैं आऊंगा वेंसडे को, मैं आऊंगा वेंसडे को। देखो वेंसडे को मैं लेकर आ रहा हूं रिएक्शन मैकेनिज्म, अपन ने पूरी कर ली थी वन शॉट। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, मैं लेकर आ रहा हूं सारे रिडक्शन और सारे ऑक्सीडेशन। देखो होता क्या है ना कि हम रिडक्शन और ऑक्सीडेशन में कहीं थोड़ी थोड़ी मिस्टेक कर देते हैं। जैसे मैं देख पा रहा हूं, जैसा मैं देख पा रहा हूं कि रिडक्शन और ऑक्सीडेशन में क्या होता है कि यार हम भूल जाते हैं कि कहां रिडक्शन होता है, कहां ऑक्सीडेशन होता है, ये रिडक्शन क्या करता है, ये ऑक्सीडेशन क्या करता है। लेकिन जब उसको एक साथ पढ़ोगे ना, एक साथ समराइज करके पढ़ोगे ना, तो कभी दिक्कत नहीं आएगी भाई। जैसे मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था रिएक्शन मैकेनिज्म, तो सोचो वो रिएक्शन मैकेनिज्म कितना हेल्प कर गया यार। बच्चों के बहुत सारे मैसेज आए मेरे पास, तो मैंने देखा यार कि कितना ज्यादा हेल्प कर गया बच्चों को कि सर ये ऐसा वन शॉट था जो हमारे रिएक्शंस की बेसिक को बहुत अच्छा कर गया है। हम रिएक्शंस को समझा सकते हैं। बिल्कुल मनी, मोहिनी गुप्ता, मैं अमाइन भी लेकर आऊंगा। अमाइन जो रह गया था ना, एक्चुअल में क्या होता है देखो, अमाइन एक ऐसा टॉपिक है जिसमें टेस्ट पूछे जाते हैं कि भैया कार्बिल अमाइन टेस्ट क्या होता है, हॉफमैन ब्रोमाइड क्या होता है, गैब्रियल थैलामाइड टेस्ट क्या होता है। तो ये सारे टेस्ट वाले हैं। तो मैं क्या करूंगा, मैं प्रैक्टिकल ऑर्गेनिक केमिस्ट्री के साथ साथ पूरा रिडक्शन, पूरा ऑक्सीडेशन, पूरा वन शॉट में देने वाला हूं। तो बहुत ज्यादा आपको हेल्प करने वाला है वो, बिल्कुल बहुत ज्यादा हेल्प करने वाला है। देखिए ब्रह्मा सर बिल्कुल आ चुके हैं। वैसे वैसे एज यूजुअल ये चार्ज ही रहते हैं जैसा मैं देख पा रहा हूं, तो इनको चार्जिंग की बहुत ज्यादा जरूरत है नहीं कि आप लोग सोच रहे हो कि भैया खाना पीना ये सेट है।
हाँ सर बिल्कुल बिल्कुल, कुछ नहीं सेट है, बस थोड़ा सा वॉशरूम जाना था चले गए बस।
सूरज की रोशनी पड़ जाए ना तो फिर वही वाले जादू है, ये चमकता है यहाँ पे भाई साहब। हाँ बिल्कुल, और आप लोगों को बिल्कुल ऋतिक रोशन, हाथ रख देंगे ना सब, सब समझ में आ जाएगा, बिल्कुल बिल्कुल साय साय कर देंगे। चलो फिर मैं चलता हूँ, एक बार सब लोग बोल दो, फिर वहीं बैठे बैठे बोल दो। मैं क्लास ले रहा था ना तो सुन रहा था, बैठे बैठे बोल दो। मैंने कहा मैं पढ़ाते पढ़ाते बोल लेता हूँ, भारत माता की जय।
बैठे बैठे और क्या बोलो, भारत माता की जय। यार पढ़ते रहेंगे, पढ़ते रहेंगे।
चलो भैया बढ़िया भैया बढ़िया, मस्त रहिए एकदम मस्त पढ़ते रहिए। और ब्रह्मा सर के ऊपर बिल्कुल आप सोचिए, ब्रह्मा सर का हाथ आपके ऊपर है, मस्त रहिए एकदम, बढ़िया से पढ़ाई करिए।
अरे सर सेलेक्ट करा के छोड़ेंगे सर बच्चों को, करा के भेजेंगे।
अरे सर कॉलेज तक ही, कॉलेज तक छोड़ के आना है, क्योंकि रात रात तुम्हारी इतनी जगह दी है ना मैंने, हम सभी ने इतनी जगह दी है कि अब तुम्हें सोने देंगे, अब कॉलेज में जाके तुम्हें सोने देंगे, ठीक है।
और क्या, और क्या, और क्या।
चलो ओके बेटा, wish you very best of luck, बढ़िया से करते रहो और बढ़िया सेशन जाने वाला है ये। चलिए ओके बेटा, ठीक है sir,
Okay sir, okay, thank you sir.
Okay sir.
बस दीवानगी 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 है। All hot girls put your hands up and say ना भाई ओम शांति ओम। चलो भाई आ जाओ, पढ़ाई करते हैं भाई, पढ़ाई करते हैं। तुम भी सोच रहे होगे क्या बेसुरी सी आवाज में गाना गा रहा है मास्टर। चलो भैया ठीक है, यहाँ पे अपने पास टोटल एनर्जी हो गया, काइनेटिक एनर्जी हो गया, पोटेंशियल एनर्जी हो गया, बस बहुत बढ़िया, रिचार्ज हो जाओ, तैयार हो जाओ, मस्त आ जाओ, कंटेंट फोड़ते हैं भाई, आगे की कहानी सीखते हैं और सिखाते हैं, ठीक है। चलो बच्चों देखो, काइनेटिक एनर्जी का कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया, पोटेंशियल एनर्जी का कॉन्सेप्ट अपना पूरी तरह से क्लियर हो गया, ठीक है भैया। अच्छा सर, अच्छा मास्टर साहब, मतलब अब आप कह रहे हैं, अब आप कह रहे हैं कि आपने हमको तीन चीजें सिखा दी। क्या क्या सिखा दिया भैया? एक सिखा दिया कि भैया हमारा जो, हमारा जो क्या सर, हमारा रेडियस जो होता है ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू किसके होता है? देखो हमारा रेडियस सर, हमारा रेडियस जो है वो किसके बराबर है? 0.529 into, into N square by Z electron volt के। अरे N square by Z angstrom के है, ठीक है भैया, ब्रेक मिल गया, दिमाग हैंग हो गया है। वेलोसिटी कितना है sir? 2.18 into ten to the power six Z by N metre per second के। और सर आपका जो एनर्जी है वो किसके बराबर है सर? एनर्जी जो है वो minus thirteen point six N square by Z square by N electron volt के बराबर है, Z square by N electron volt के बराबर है। अच्छा इसी में दो एनर्जी और होती है, एक काइनेटिक होती है जो 13.6 Z square upon N square electron volt के होता है, और एक पोटेंशियल एनर्जी होता है जो कितना होता है, जो 27.2 into Z square upon N square, Z square upon N square electron volt के होता है, माइनस साइन के साथ। क्लियर है? सुनाए तो है भैया, सुनाए तो है। ओम शांति ओम। चलो ये 342 लाइक है, इसको 350 कर दो यार, थोड़ी तो मदद करो मास्टर की यार, तभी तो मजा आएगा यार, कैसे मास्टर पढ़ाएगा यार, और सपोर्ट ही नहीं करते हो यार। चलो आओ देखो, यहां पर अपने पास हो गया, यहां पर अपने पास हो गया kinetic energy, potential energy and total energy की बात है। चलो भाई बहुत बढ़िया बच्चा, बहुत बढ़िया मेरे लाल, आओ आओ देखते हैं।
अब इसके बाद की कहानी क्या देखते हैं। मान लो अगर मैं तुमसे पूछता कि टाइम पीरियड का रेशियो बताओ, रेशियो पूछना शुरू कर रहा हूं, टाइम पीरियड, तो टाइम पीरियड क्या होता sir? Two pi R by V, मतलब time period is directly proportional to R by V, मतलब time period is directly proportional to R किसके है sir? N square by Z के, और वी किसके है सर? जेड बाई एन के, मतलब टाइम पीरियड जो होगा वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू किसके हो जाएगा? N cube by Z square के। ओहो, टाइम पीरियड का प्रोपोर्शनलिटी पता चल गया। अब सारी प्रोपोर्शनलिटीज निकालो, सारी प्रोपोर्शनलिटीज निकालो। फ्रीक्वेंसी क्या होगा sir? Frequency sir one by T होता है, frequency sir one by T होता है, मतलब फ्रीक्वेंसी की जो प्रोपोर्शनलिटी होगी वो Z square upon N cube हो जाएगी। अच्छा मास्टर साहब, अच्छा मास्टर साहब, ये हमारे पास फ्रीक्वेंसी का प्रोपोर्शनलिटी हो गया। अच्छा अगर मान लो हम तुमसे कहते हैं, हम तुमसे कहते हैं कि भैया तुम ना करंट का प्रोपोर्शनलिटी बताओ, चार्ज करंट का, इलेक्ट्रिक करंट। अब सोचो अगर मैं कह रहा हूं कि ये मेरा न्यूक्लियस है और इस न्यूक्लियस के चारों तरफ इलेक्ट्रॉन गोल घूम रहा है, अगर ये इलेक्ट्रॉन गोल घूम रहा है, ध्यान से सुनना, अगर ये इलेक्ट्रॉन गोल घूम रहा है तो ये कुछ ना कुछ करंट एसोसिएट कर रहा होगा। I equals to Q by T होता है, इसको चक्कर लगाने में टाइम लग रहा है, चार्ज क्यू है, करंट आ रहा होगा, वो करंट क्या होगा sir? I equals to Q by T होता है। तो जो हमारा करंट है वो इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू टाइम के, जो हमारा करंट है वो इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू टाइम के है। तो टाइम क्या है? N cube upon Z square. तो आई क्या होगा? ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा Z square upon N cube के। बोलो अगर इस तरह की प्रोपोर्शनलिटी निकालने के लिए आएगी तो निकाल पाओगे? हम तुमको मास्टरी करा रहे हैं, पीएचडी करा रहे हैं। अब देखो इसी में सवाल क्या पूछा जाता है, इसी में सवाल पूछा जाएगा मैग्नेटिक मोमेंट की प्रोपोर्शनलिटी बताओ। इसी में सवाल पूछ लेगा मैग्नेटिक मोमेंट की प्रोपोर्शनलिटी बताओ। मैग्नेटिक मोमेंट की प्रोपोर्शनलिटी कैसे बताओगे? मैग्नेटिक मोमेंट की प्रोपोर्शनलिटी कैसे बताओगे सर? M इक्वल्स टू होता है I into A, I into A. अच्छा सर I का क्या है सर? I का है sir Z square upon N cube, Z square upon N cube. अच्छा सर एरिया, एरिया में क्या आ जाता है सर? रेडियस का स्क्वायर, और रेडियस की प्रोपोर्शनलिटी क्या है sir? N square by Z. तो मतलब एन की पावर फोर बाई एन की पावर फोर बाई जेड स्क्वायर। इससे ये कट जाएगा, m is directly proportional to n की क्यूब से फोर कट जाएगा n। अरे भैया मैग्नेटिक मोमेंट जो है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू किसके होता है sir? Magnetic moment directly proportional to n के होता है। अरे क्लियर है क्या? अरे क्लियर है क्या? रॉन्ग सर, n का स्क्वायर होगा। कहां n का स्क्वायर होगा भैया? कहां n का स्क्वायर होगा? कहां n का स्क्वायर होगा? Z square upon n cube होगा भैया, n का स्क्वायर नहीं होगा। कहां n का स्क्वायर होगा? Z square upon N cube होगा, Z square upon N cube होगा, कहीं n का स्क्वायर नहीं होगा। अपन एकदम परफेक्ट जा रहे हैं, ठीक है। चलो बहुत बढ़िया, थोड़ा ध्यान से, थोड़ा ध्यान से सर, n का स्क्वायर होगा पिछली स्लाइड में। अच्छा पिछली स्लाइड में, कहां पिछली स्लाइड में हो?
Z square. अच्छा यहाँ एन का स्क्वायर भूल गए हैं यार, बोले हैं एन का स्क्वायर, नीचे वहां लिखे हैं यार, ऐसे छोटी छोटी जगहों पर नहीं फंसना है यार, छोड़ो। अच्छा आओ अब हम तुमसे कहते हैं मैग्नेटिक मोमेंट बताओ, मैग्नेटिक फील्ड बताओ, बी इक्वल्स टू क्या होता है सर? बी इक्वल्स टू अपने पास जनरली फॉर्मूला होता है mu naught I by mu naught I by, अगर ये गोल गोल घूम रहा है तो mu naught I by two R. तो मैग्नेटिक फील्ड का अगर प्रोपोर्शनलिटी निकालना है तो ये directly proportional to I by R के है। तो भैया आई किसके प्रोपोर्शनल है सर? आई प्रोपोर्शनल है Z square upon N cube के। ध्यान से देखना, Z square upon N cube के। अच्छा सर, और आर किसके डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है sir? N square by Z के। तो यहां हमारे पास हो जाएगा एन स्क्वायर बाई जेड ऊपर चला जाएगा। तो मैग्नेटिक फील्ड की प्रोपोर्शनलिटी क्या हो जाएगी? N square by Z. Magnetic field की प्रोपोर्शनलिटी क्या हो जाएगी? जेड क्यूब अपॉन एन की पावर, जेड क्यूब अपॉन एन की पावर फाइव। इस तरह से आपको फॉर्मूले के हिसाब से प्रोपोर्शनलिटी बनाने आना चाहिए, क्योंकि प्रोपोर्शनलिटी पर सवाल पूछे जाते हैं। करंट पर पूछा गया है, मैग्नेटिक मोमेंट पर पूछा गया है, एंगुलर मोमेंटम पर पूछा गया है, ये सारे के सारे सवाल पूछे गए हैं। अरे बात समझ रहे हो बेटा, जब अच्छे से पढ़ोगे तभी जाकर इन क्वेश्चंस का आंसर कर पाओगे, वरना नहीं कर पाओगे। अरे बोलो क्लैरिटी आ रही है क्या? अरे बोलो क्लैरिटी आ रही है क्या? इस बोर्ड पे अभी जितना कुछ लिखे हैं, अगर ये सब तुम्हारे दिमाग में सेट हुआ है, सारा रेशियो कैसे बना है ये सब तुम्हारे दिमाग में सेट हुआ है, तो एक बार दिल खोल के मन खोल के बोलना भारत माता की जय। हाँ भैया बोलो बच्चा, जल्दी बोलो, जल्दी बोलो। हाँ बेटा चले, मजा आ रहा है, मजा आ रहा है। Yes sir clear sir, yes sir clear sir. चलो बच्चों बहुत बढ़िया, आ जाओ। अब इसके बाद बात करते हैं, अब इसके बाद बात करते हैं क्या भैया, अब इसके बाद बात करते हैं excitation and de excitation of electron. Excitation and excitation and de excitation of electron, excitation and de excitation of electron. बहुत अच्छे से समझिएगा, excitation and de excitation of electron, बहुत अच्छे से समझना, बहुत अच्छे से समझना, एक बार में समझने की कोशिश करना, एक बार में समझने की कोशिश करना। एक्साइटेशन एंड डी एक्साइटेशन का कॉन्सेप्ट क्या है, मैं एक छोटे से शब्द में आपको समझाता हूं। हुआ क्या, एक्साइटेशन एंड डी एक्साइटेशन को समझने के लिए आपको एक छोटा सा फिनोमेना समझने की जरूरत है, जिसका नाम होता है बेटा जी एब्जॉर्प्शन एमिशन स्पेक्ट्रम। क्या नाम होता है भैया? एब्जॉर्प्शन एमिशन स्पेक्ट्रम। ठीक है, एब्जॉर्प्शन एमिशन स्पेक्ट्रम क्या है? एब्जॉर्प्शन एमिशन स्पेक्ट्रम क्या है समझना। एब्जॉर्प्शन एमिशन स्पेक्ट्रम कहता है कि एक चैम्बर ले लो, इस चैम्बर के अंदर कुछ गैस मॉलिक्यूल्स भर लो, ठीक है, इस गैस मॉलिक्यूल से एक पॉसिबल रेंज की वेवलेंथ पास कराओ, कहां से कहां तक, रेडियो से लेकर, रेडियो से लेकर गामा रेज तक, जितनी पॉसिबल रेडिएशंस हैं इन सारे रेडिएशंस को पास कराओ यहां से। और यहां पर एक ZNS की प्लेट ले लो, बहुत अच्छे से समझना, एक बार में मेरी बात जो मैं बोल रहा हूं उसको इतना फोकस के साथ सुनना कि सब एक बार में समझ आ जाए, क्योंकि अगर मैं दोबारा दोहराने चला जाऊंगा तो तुम उसमें कंफ्यूज हो जाओगे। ठीक है बेटा, बहुत अच्छे से एक बार में सुनना और एक बार में समझने की कोशिश करना। ये मेरे पास, ये मेरे पास रेडियो से लेकर गामा रेज तक का पूरा इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन था। जब इस रेडिएशन को मैंने इस चैम्बर से पास कराया जिसमें कोई एलिमेंट रखा था, मान लो हाइड्रोजन गैस भरी हुई थी इसके अंदर, जब हमने इसको पास कराया तो हमने देखा, हमने देखा कि इस प्लेट के ऊपर, ये कौन सी प्लेट है, ये ZNS की प्लेट है, जिंक सल्फाइड की प्लेट है, जिंक सल्फेट बोलते हैं, ये फ्लोरोसेंट होता है। ये इस, इस पर्टिकुलर प्लेट के ऊपर जब कोई इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन हिट करता है ना तो ये कलर बैंड बना देता है वहां पे, बात समझ रहे हो, और अलग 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 कलर का अलग अलग वेवलेंथ वहां पे मार्क होता है। कब वो देखियो भैया, जो आपका ये होता है ना एनसीईआरटी में देखना, पीरियोडिक टेबल वाले चैप्टर में हर उसका बना हुआ है, वहां पे एब्जॉर्प्शन एमिशन स्पेक्ट्रम में कई सारे बैंड्स बने हुए हैं। बात समझ रहे हैं, बात समझ रहे हैं सर, बहुत ध्यान से सुनिएगा। तो हुआ क्या कि जब यहां से हमने सारे पॉसिबल इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशंस पास कराए, ठीक है, तो हुआ क्या, इसमें से कुछ रेडिएशंस गायब हो गए। जो सारे रेडिएशंस हमने यहां से पास कराए इसमें से कुछ रेडिएशन गायब हो गया, कुछ रेडिएशन गायब हो गया। अरे भाई साहब, तो सवाल यह पैदा हुआ कि ये गायब होकर गए कहां सर? तो ये गायब हुए जो, ये इलेक्ट्रॉन को एक्साइट करने में चले गए, मतलब इलेक्ट्रॉन ग्राउंड स्टेट से एक्साइटेड स्टेट में चला गया। फिर उसके बाद क्या हुआ, ten to the power minus six second बाद, लगभग एक माइक्रो सेकंड बाद इस प्लेट को हटाकर दूसरी प्लेट लगाई गई। इतना तेज कैसे किए होंगे मुझे नहीं पता, मैं वही बता रहा हूं जो हमको किताबों में देखने को मिलता है। Ten to the power minus six second later एक दूसरी ZNS की प्लेट पर, एक दूसरी ZNS की प्लेट पर फ्लोरोसेंट लिया गया। बात समझ आ रही? फिर अपने आप फ्लोरोसेंट मिला, ये था ही नहीं, इसको हटा दिया गया। जो इलेक्ट्रॉन एक्साइट होकर हायर एनर्जी लेवल में गए थे वो डी एक्साइट हुए, और जी जब डी एक्साइट हुए ना तो एक चमत्कारी बात देखने को मिली। और वो चमत्कारी बात क्या थी, जब डी एक्साइट हुए तो जो चमत्कारी बात थी वो ये थी कि इसमें से जो रेडिएशन एक्साइट होने पर गायब हुआ था, थोड़ी देर बाद वो सारा रेडिएशन उस प्लेट पर मिल गया। लेकिन अचंभित, अचंभा करने वाली बात यह नहीं थी कि जो गायब हुआ था वो मिला, तो समझ आया कि चलो भैया इलेक्ट्रॉन ग्राउंड स्टेट से एक्साइट होकर फोर्थ स्टेट में गया तो उसने जिस एनर्जी का फोटोन एब्जॉर्ब किया था, जब वो फोर्थ से ग्राउंड में आया तो उस एनर्जी का फोटोन एमिट कर दिया। ये, ये अचंभित वाली बात नहीं थी। अचंभित करने वाली बात ये थी कि ऐसे नए फोटॉन्स भी मिले जो एब्जॉर्ब ही नहीं हुए थे। अरे बात समझ आ रही?
बात समझ आ रही है? ऐसे नए फोटॉन्स भी मिले जो एब्जॉर्ब ही नहीं हुए थे। और तब वहां से गेम शुरू हुआ हाइड्रोजन स्पेक्ट्रम का। किसका गेम शुरू हुआ भैया? उसके बाद गेम शुरू होता है हाइड्रोजन स्पेक्ट्रम का। और हाइड्रोजन स्पेक्ट्रम का गेम कैसे आता है? हाइड्रोजन स्पेक्ट्रम का मैं नाम इस वजह से ले रहा हूं क्योंकि भोर भाई साहब की जो थ्योरी थी वो बस केवल हाइड्रोजन को जस्टिफाई करने में थी। अरे बोलो यार बोलो, बात समझ आ रही है क्या? यस या नो में जवाब देना, यस या नो में जवाब देना। कैसा एक्साइटेशन और डी एक्साइटेशन का कॉन्सेप्ट समझ आया? क्या एक्साइटेशन और डी एक्साइटेशन का कॉन्सेप्ट समझ आया? एक्साइटेशन में, एक्साइटेशन में यहां से आने वाले कुछ फोटॉन्स को उसने एब्जॉर्ब कर लिया इलेक्ट्रॉन ने, और एब्जॉर्ब करके एक्साइटेड स्टेट में चला गया। तो इस फ्लोरेसेंट प्लेट पर यहां से आने वाले कुछ फोटॉन्स गायब हो गए। ठीक है भाई, गायब हो गए क्योंकि इलेक्ट्रॉन ने एब्जॉर्ब कर लिया। फिर ten to the power minus six second बाद जब हमने दूसरी ZNS की प्लेट लगाई तो जो फोटॉन्स इन इलेक्ट्रॉन्स ने एब्जॉर्ब कर रखे थे वो फोटॉन्स तो दिए ही दिए, साथ में एक्स्ट्रा फोटॉन भी दिया। अरे बात समझ रहे हो, वो फोटॉन्स दिए जो एब्जॉर्ब ही नहीं हुए थे। और उसकी एक्सप्लेनेशन आती है एब्जॉर्प्शन एमिशन स्पेक्ट्रम की, हाइड्रोजन स्पेक्ट्रम की एक्सप्लेनेशन आती है किससे? बोर्स एटॉमिक मॉडल से। और उसने क्या कहा, ध्यान से सुनना, उसने कहा कि भैया जो आपका न्यूक्लियस है, ध्यान से सुनिएगा, ये आपका, ये आपका न्यूक्लियस है। ओ my God, इस न्यूक्लियस के चारों तरफ ऑर्बिट्स हैं। देखो भैया, ये हमारे पास पहला ऑर्बिट हो गया, ये हमारे पास ऑर्बिट नंबर वन हो गया। इसके बाद हमने कहा कि ये हमारा दूसरा ऑर्बिट हो गया, ठीक है भाई। इसके बाद हमने कहा कि ये हमारा तीसरा ऑर्बिट हो गया। इसके बाद हमने कहा, इसके बाद हमने कहा कि ये हमारा चौथा ऑर्बिट हो गया। ध्यान से देखना, अरे थोड़ा सा बड़ा बनाते हैं इसको, हाँ चलो भाई देखो, बहुत अच्छे से समझना, एकदम पूरे कॉन्सेप्ट की अच्छी फील दिलाऊंगा, मजा आ जाएगा। और उसने कहा कि चलो एक और ऑर्बिट बना लो, पांचवा ऑर्बिट भी बना लो। ये तुम्हारे पास रहा तुम्हारा पांचवा ऑर्बिट। ऐसे पांच ऑर्बिट्स बना दिए उसने। कहा देखो, अच्छा देखो, जैसे जैसे मैं ऊपर जा रहा हूं ये जो गैप्स है ये मैं धीरे धीरे गैप्स कम करता चला जा रहा हूं, ठीक है। उसके पीछे भी कारण है। देखो हुआ क्या, हुआ क्या, उसने कहा कि ये अपने पास N1 है, ये हमारा N2 है, ये हमारा N3 है, ये हमारा N4 है और ये हमारा N5 है। ये टोटल पांच ऑर्बिट्स हैं। हर ऑर्बिट में इलेक्ट्रॉन की अपनी अलग एनर्जी है, ठीक है। उस एनर्जी को कैसे डिफाइन किया? उसने कहा कि अगर मैं ग्राउंड स्टेट में हूं, अगर इलेक्ट्रॉन ग्राउंड स्टेट में है तो उसकी एनर्जी क्या होगी, उसकी एनर्जी क्या होगी। तो देखो उसको ऐसे बैंड से एक्सप्लेन करा गया। इसको पकड़ते हैं, इसको घेरते हैं और थोड़ा इसको साइड कर देते हैं। यस सर, चलो सर इसको यहां बना देते हैं, ठीक है। अब उस एनर्जी को, उस एनर्जी को एक्सप्लेन करने के लिए हमने क्या करा, हमने कहा भैया सब लोग थोड़ा कैलकुलेटर निकाल देंगे क्योंकि अब कैलकुलेशन आने वाली है भाई। अब हमारे पास कैलकुलेशन आने वाली है, फटाफट कैलकुलेट करेंगे और कैलकुलेट करके मुझे आंसर बताएंगे भाई।
ठीक है भैया, चलो भैया आ जाओ, सब लोग कैलकुलेटर खोल लेना। जब मैं कहूंगा कि कैलकुलेट करो, कैलकुलेट करके आंसर बताओ तो फटाक से आंसर बताना। ठीक है भाई, हाँ एक दो तीन चार पांच हो गया। ठीक है भैया, पांच तक सफिशिएंट है, पांच तक सफिशिएंट है, इससे ज्यादा नहीं चाहिए। ठीक है, दिल से लव you sir, मैं लास्ट तक टिकूंगा। बहुत बढ़िया बेटा, बहुत बढ़िया। चल भाई आजा, देख आजा, देख कहानी समझते हैं। देख भाई अपन कहां पे है, अपन सर n equals to one, ठीक है। ये हमारा क्या है सर, ये हमारा n equals to one है, समझना, समझ जाना ऐसे सर, ये n equals to one है, ये n equals to to है, ये n equals to three है, ये n equals to four है और ये n equals to five है। ठीक है भैया, चलो टोटल एनर्जी लिखना स्टार्ट करते हैं, टोटल एनर्जी लिखना स्टार्ट करते हैं। अगर ग्राउंड स्टेट की बात करें तो यहां पर हाइड्रोजन एटम का देखो ऐसे हम लिख रहे हैं, ऐसे हम चार्ट बना रहे हैं, ठीक है, थोड़ा छोटा छोटा लिखेंगे। इधर हम लिख दे रहे हैं हाइड्रोजन एटम, इधर हम लिख दे रहे हैं hydrogen like atom, hydrogen like atom, ठीक है। अभी उसके बाद धीरे धीरे स्टोरी में और ट्विस्ट ले आएंगे और सारी चीजें अच्छे से समझेंगे। बहुत बढ़िया से रिलेट करके एकदम पढ़ते चले जाओ, पूरा एटॉमिक स्ट्रक्चर एक पर्टिकुलर टॉपिक की तरह शुरू करो और पढ़ के खत्म कर दो, उसके बाद सारे सवाल लगा जाओ, लगा ले जाओ। यही एटॉमिक स्ट्रक्चर को करने का सही तरीका है। चलो भाई जल्दी जल्दी कवर करो, आ जाओ फटाफट। देखो क्या हुआ, मैं कह रहा हूं कि यहां पर जो एनर्जी है हाइड्रोजन की वो है अपने पास 13.6 इलेक्ट्रॉन वोल्ट माइनस साइन के साथ। कितने लोगों को यह क्लियर है? यहां कितना होगा, माइनस 13.6 इलेक्ट्रॉन वोल्ट। कैसे हम कह रहे हैं, हमारे पास टोटल एनर्जी का फॉर्मूला है minus thirteen point six, minus thirteen point six Z square upon N square electron volt. क्या है sir, minus thirteen point six Z square upon N square electron volt. अच्छा सर, तो जब मैं, जब मैं बात कर रहा हूं किसकी, जब मैं बात कर रहा हूं हाइड्रोजन की, तो Z की वैल्यू वन है, N की भी वैल्यू वन है, तो माइनस थर्टीन पॉइंट सिक्स हो गया। ठीक है, अब चलो यहां पर निकालोगे तो यह कितना हो जाएगा, जब यहां पर n इक्वल्स टू टू रखोगे तो कितना हो जाएगा। अच्छा, हाइड्रोजन लाइक एटम की बात करोगे तो क्लियर है क्या, minus thirteen point six Z square हो जाएगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट। यहां पर minus thirteen point six Z square हो जाएगा। अब जब n इक्वल्स टू टू रख दोगे तो दो दूना चार, अब चार से काटोगे तो चार दूना आठ, चार तीन बारह, चार चौक को सोलह, यहां पर minus three point six electron volt, तो यहां पर कितना minus three point six Z square, इतना ही अंतर आएगा, जेड स्क्वायर मल्टीप्लाई होता चला जाएगा। ठीक है सर, और सोचो, और सोचो, जब हम n इक्वल्स टू थ्री रखेंगे, तीन त्रिक का नौ हो जाएगा और फिर नौ एक में नौ हो जाएगा, ठीक है, नौ चार तेरह हो जाएगा, उसके बाद कितना हो जाएगा छियालीस हो जाएगा, तो नौ पचे पैंतालीस हो जाएगा, फिर उसके बाद एक बचेगा नौ एक में नौ, one point five one electron volt हो जाएगा माइनस। और यहां पे कितना हो जाएगा, यहां पे minus one point five one Z square हो जाएगा। बोलो दिखाई दे रहा है क्या?
अरे बोलो दिखाई दे रहा है क्या? हाँ। इसके बाद अपने इसके ऊपर वाले में कितना हो जाता है, minus zero point eight five electron volt हो जाता है, और उसके बाद शायद जीरो पॉइंट फाइव फोर हो जाता है। इसके बाद लास्ट वाले में बता दो यहां पर एनर्जी कितनी हो जाती है, एन इक्वल्स टू फाइव रखोगे तो पचास में पच्चीस और पच्चीस पच्चीस एक सौ पच्चीस, हाँ जीरो पॉइंट फाइव फोर हो जाता है, minus zero point five four electron volt हो जाता है, ऐसे ही हो जाता है। अरे क्लियर है क्या? अरे क्लियर है क्या? सबसे लास्ट वाले में minus zero point five four electron volt हो जाता है। हाँ sir zero point five four electron volt हो जाता है। बहुत बढ़िया बेटा, बहुत अच्छा, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। बस इतना ही निकालना था, इतना ही निकालना था, इतने से काम हो जाएगा। अब देखो हुआ क्या, अब समझना हुआ क्या कि एक इलेक्ट्रॉन यहां था, जब इस इलेक्ट्रॉन के ऊपर कोई फोटोन पड़ा, मैं कह रहा हूं उसकी इतनी ज्यादा एनर्जी थी कि वो एक्साइट होकर यहां पहुंच गया। कौन से ऑर्बिट में पहुंच गया? एन इक्वल्स टू फोर में पहुंच गया। अब जब एन इक्वल्स टू फोर में पहुंच गया तो यह कहानी है किसकी? एक्साइटेशन की, समझ रहे हो? और ऐसे बहुत सारे एटम्स हैं, तो बहुत सारे एटम के बहुत सारे इलेक्ट्रॉन्स एन इक्वल्स टू फोर में पहुंचे। लेकिन जब गिरने की बारी आई, जब डी एक्साइट होने की बारी आई, तो कुछ इलेक्ट्रॉन्स ऐसे थे जो डायरेक्टली फोर से यहां आ गए, कुछ इलेक्ट्रॉन ऐसे थे कि वो यहां से यहां आए, कुछ इलेक्ट्रॉन ऐसे थे, अरे भाई देखो, कुछ इलेक्ट्रॉन ऐसे थे यहां गए फिर यहां गए, कुछ इलेक्ट्रॉन ऐसे थे यहां से यहां आए, कुछ इलेक्ट्रॉन ऐसे थे पहले यहां आए फिर यहां आए फिर यहां आए। तो देखो हुआ क्या, जब वो एक्साइट हुआ तो एक फोटोन एब्जॉर्ब किया, ठीक है, और जब वो डी एक्साइट हुआ तो कितने पॉसिबल फोटोन एमिट किए? मान लो 100 इलेक्ट्रॉन्स थे जिसने इस फोटोन को एब्जॉर्ब किया और चौथे ऑर्बिट में पहुंच गए। अब चौथे ऑर्बिट से जब गिरना हुए, गिरने का सिलसिला शुरू हुआ चारों सौ के सौ इलेक्ट्रॉन्स का, तो कुछ इलेक्ट्रॉन्स डायरेक्टली गिरे, मतलब जो फोटोन एब्जॉर्ब हुआ था वो फोटोन प्लेट पर मिला, लेकिन कुछ कूद कूद के गिरे। देखो ये कूद के गिरा तो इस एनर्जी का फोटोन नहीं एब्जॉर्ब हुआ था, मिला। इस एनर्जी का फोटोन नहीं एब्जॉर्ब हुआ था, मिला। इस एनर्जी का फोटोन नहीं एब्जॉर्ब हुआ था, मिला। इस एनर्जी का फोटोन नहीं एब्जॉर्ब हुआ था, मिला। इस एनर्जी का फोटोन नहीं एब्जॉर्ब हुआ था, मिला। समझ रहे हो? यही बोर का तीसरा तीसरा पोस्टुलेट था कि जब इलेक्ट्रॉन एक्साइट होगा तो वो एनर्जी एब्जॉर्ब करेगा, और जब डी एक्साइट होगा, जब डी एक्साइट होगा तो एनर्जी रिलीज करेगा in the form of photons. किसके फॉर्म में? किसके फॉर्म में बेटा जी? फोटॉन्स के फॉर्म में। और फोटॉन्स के फॉर्म में जो एनर्जी एब्जॉर्ब करेगा या एनर्जी रिलीज करेगा उसका फॉर्मूला क्या लिखा गया? उसका फॉर्मूला लिखा गया कि डेल्टा ई जो होगा वो E initial minus E final. अरे clear, E initial minus E final, समझना डेल्टा ई क्या है sir? H C by lambda. E initial कितना है सर? ई इनिशियल कितना है सर? ई इनिशियल है minus thirteen point six, minus thirteen point six, ध्यान से सुनना, minus thirteen point six Z square upon N square electron volt, initial का स्क्वायर, और फिर यहां पे कितना plus thirteen point six Z square upon N final का स्क्वायर। अरे बोलो क्लियर हो रहा है क्या? अरे बोलो क्लियर हो रहा है क्या? अरे बोलो क्लियर हो रहा है क्या? यस या नो में जवाब देना। सर ये तो वैल्यू हमारी इलेक्ट्रॉन वोल्ट में है, तो हम इसका फोटोन की एनर्जी का फॉर्मूला भी इलेक्ट्रॉन वोल्ट में जानते हैं। क्या जानते हैं? बारह हजार चार सौ upon lambda in angstrom electron volt. अरे जानते हो कि नहीं?
बारह हजार चार सौ upon lambda in angstrom electron volt. हम जानते हैं सर, हम जानते हैं सर इसका इलेक्ट्रॉन वोल्ट इसके इलेक्ट्रॉन वोल्ट से कट जाएगा। मतलब क्या सर, मतलब बारह हजार चार सौ अपॉन लैम्डा इन एंगस्ट्रॉन बराबर हो जाएगा किसके, थर्टीन पॉइंट सिक्स जेड स्क्वायर। यहां पर कितना, वन अपॉन एन फाइनल का square minus one upon N initial के स्क्वायर के, वन अपॉन एन फाइनल का square minus one upon N initial के स्क्वायर के बराबर हो जाएगा। लेकिन हमको इसमें ना एक कांस्टेंट ले आना था जिसका नाम होता है राइडबर्ग कांस्टेंट। इस राइडबर्ग कांस्टेंट में ये लैम्डा जो निकल के आता है ना, ये मीटर में निकल के आता है। तो हम कह रहे हैं ये बारह हजार चार सौ अपॉन लैम्डा इन मीटर रखना है तो टेन टू द पावर टेन कर दो, ठीक है। ये किसके बराबर sir, thirteen point six into Z square upon one upon N final का square minus one upon N initial का स्क्वायर। अब देखना, अब देखना यहां से one by lambda in metre की जब तुम बात करोगे तो ये हो जाएगा thirteen point six into ten to the power ten divided by बारह हजार चार सौ into Z square one upon N final का square minus one upon N initial का स्क्वायर। बहुत अच्छे से फॉर्मूले को फील करना, एकदम दिमाग के अंदर अच्छे से सेट हो जाएगा, तुमको मजा आएगा भाई, ठीक है। हाँ भाई चलो आ जाओ, आ जाओ, आ जाओ बच्चा, आ जाओ, आगे बढ़ते हैं, बहुत सही। चलो देखो, चलो भाई, चलो भाई, आ जाओ, आ जाओ, आ जाओ, आ जाओ मेरे शेरों, आ जाओ भाई। यहां पर क्या हो जाएगा sir, one upon lambda in metres. देख मित्र, one upon lambda in metres, जब इन सबको सॉल्व करोगे ना तो ये मिलेगा one point zero one into ten to the power seven. समझ आ रहा है कैसे? इसमें मैं तीन जीरो हटा दूं, दो जीरो आगे लगा दूं, बारह हजार चार सौ और तेरह हजार छह सौ, इन जब दोनों को सॉल्व करोगे तो लगभग वन पॉइंट जीरो वन मिलेगा into ten to the power seven Z square upon one upon N final का square minus one upon N initial का स्क्वायर। ठीक है भैया, ये आपके पास कहानी हो गई, ये आपके पास कहानी हो गई। इसको राइडबर्ग कांस्टेंट बोलते हैं। तो one upon lambda in metre equals to R into Z square one upon N final का square minus one upon N initial का स्क्वायर। अरे क्लियर है? ये जो तुम स्टोरी पढ़ रहे हो इसमें जो ये लैम्डा है ये किसका है, एब्जॉर्ब्ड फोटोन का है कि एमिटेड फोटोन का है? सोचो, E initial minus E final कर रहा हूं और वैल्यू मुझे क्या मिल रही है, पॉजिटिव। तो मतलब इनिशियल एनर्जी ज्यादा है और फाइनल एनर्जी कम है। तो इसका क्या मतलब है, इलेक्ट्रॉन का एक्साइटेशन हुआ कि इलेक्ट्रॉन का डी एक्साइटेशन हुआ? बोल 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 भाई। सब एंड सब सेल, हाँ भैया बहुत बढ़िया, सब एंड सब सेल, चलो बहुत बढ़िया। वन पॉइंट वन हो जाता है ये, वन पॉइंट जीरो नाइन, हाँ वन पॉइंट जीरो नाइन, इसको वन पॉइंट वन लिख लेते हैं, ठीक है, वन पॉइंट जीरो नाइन होता है, इसको वन पॉइंट वन लिख लेते हैं। राइडबर्ग कांस्टेंट में वन पॉइंट जीरो वन नहीं वन पॉइंट वन होता है, हाँ ठीक है। चलो बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया कनिष्क यार, वेरी गुड भाई, बहुत सपोर्टिव हो यार तुम लोग, मजा आ गया भाई। One upon lambda that is equal to R into Z square one upon N final का square minus one upon N initial का स्क्वायर। अरे मास्टर साहब क्या बात है, क्या बात है भाई साहब, क्या बात है भाई साहब। ये जो वन अपॉन लैम्डा एम मिल रहा है ये किसका है, ये डी एक्साइटेड फोटॉन का है।
डी एक्साइटेड फोटोन की बात हो रही है, मतलब अगर एक्साइटेड होगा तो क्या? तो हम कह रहे हैं एक जनरल फॉर्मूला याद करो, एक जनरल फॉर्मूला याद करो, one upon N lambda, one upon lambda in metre equals to R into Z square, one upon N छोटा का स्क्वायर माइनस एन बड़ा का स्क्वायर। अगर ये फॉर्मूला याद रखोगे, अगर ये फॉर्मूला याद रखियो बच्चा, तो कब्बो जीवन में ना फंसियो। समझ रहे हो कि नहीं? अगर हई वाला फॉर्मूला याद रखना, छोटा अपॉन बड़ा, खत्म बात। तुमको पता चल जाएगा लोअर ऑर्बिट से हायर ऑर्बिट में जा रहा है तो एक्साइट हो रहा है, हायर ऑर्बिट से लोअर ऑर्बिट में आ रहा है तो डी एक्साइट हो रहा है। अच्छा मास्टर साहब बहुत बढ़िया। अब समझो, अब आ जाओ डी एक्साइटेशन की कहानी सिखाते हैं। डी एक्साइटेशन की कहानी सिखाते हैं। अगर, अगर हमारा इलेक्ट्रॉन, सुनो, अगर हमारा इलेक्ट्रॉन इनफाइनाइट से लेकर कहां आया, फ्री इलेक्ट्रॉन से कहां आया, पहली ऑर्बिट में, यहां से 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 पहली ऑर्बिट में, अगर पहली ऑर्बिट में आया तो ये जो सीरीज होती है, इस सीरीज का नाम होता है लाइमन। क्या नाम होता है भैया? इस सीरीज का नाम होता है लाइमन। अच्छा सर, उसके बाद एक और सीरीज होती है, उसके बाद क्या सीरीज होती है कि अगर इनफाइनाइट से दूसरे में आया, फिर यहां से दूसरे में आया, फिर यहां से दूसरे में आया, फिर यहां से दूसरे में आया, तो इसका नाम होता है बामर। ठीक है। अच्छा, उसके बाद तीसरा होता है पाशन, वो कहां से कहां, इनफाइनाइट से तीसरे में आया, अरे क्लियर है, फिर चौथे से तीसरे में आया, पांचवें से तीसरे में आया, फिर चौथे से तीसरे में आया, ये लाइमन बामर, ये होता है अपने पास पाशन। ठीक है। उसके बाद एक अपने पास होता है ब्रैकेट, ब्रैकेट में क्या, इनफाइनाइट से यहां आया, यहां से यहां आया, लाइमन पाशन, ये अपने पास होता है ब्रैकेट। ठीक है। और उसके बाद एक पी फंड, मतलब पांचवें में आया, पांचवें में आया, इनफाइनाइट से छठे से सातवें से आठवें से, अगर कहीं से भी कहां आ रहा है, कहां आ रहा है सर, पांचवें में आ रहा है, तो वो अपने पास होता है पी फंड। इतने से अपना काम चल जाता है, इतने से अपना काम चल जाता है। लाइमन में जो, लाइमन में जो रेडिएशन निकलता है, लाइमन में जो फोटोन निकलता है, वो कौन सा फोटोन होता है? लाइमन में जो फोटोन निकलता है वो कौन सा फोटोन होता है सर? अल्ट्रावायलेट, सबसे ज्यादा एनर्जी वाला फोटोन होता है। अरे बात समझ आ रही है? जब इलेक्ट्रॉन डी एक्साइट होता है, मान लो इनफाइनाइट से वन में आया, सेकंड से वन में आया, थर्ड से वन में आया, फोर्थ से वन में आया, फिफ्थ से वन में आया, तो ये जो सीरीज बनाता है ये लाइमन सीरीज, और इसमें जो रेडिएशन निकल के आता है वो अल्ट्रावायलेट रेडिएशन होता है। उसके बाद आपके पास दूसरी सीरीज आती है भैया, दूसरी सीरीज आती है आपके पास बामर। बामर में क्या, बामर में क्या सर, इनफाइनाइट से टू में आ रहा है सर, फोर से टू में आ रहा है सर, थ्री से टू में आ रहा है, फाइव से टू में आ रहा है। अरे बात समझ आ रही है। और यहां पे जो रेडिएशन निकलता है वो होता है विजिबल। कौन सा होता है सर? विजिबल। अच्छा सर, अच्छा पाशन की अगर हम बात करें, देखना मित्र, अगर हम पाशन की बात करें तो यहां कहां आ रहा है? तीसरे में आ रहा है। कहां से सर? तीसरे में आ रहा है। कहां से सर? इनफाइनाइट से। अरे क्लियर है। चौथे से, पांचवें से, छठे से, तीसरे में आ रहा है। ये अपने पास पाशन, ये कौन सा होता है सर? ये इंफ्रारेड। ब्रैकेट में भी कौन सा सर? इंफ्रारेड। पीफंड में भी कौन सा सर? इंफ्रारेड। इन सब में इंफ्रारेड रेडिएशन निकलता है। ठीक है, अरे क्लियर है भाई, चलो बहुत बढ़िया, वेरी गुड सर। यहां तक अपने पास कहानी क्रिस्टल क्लियर हो गई। मुझे नहीं लगता कि अब यहां पर किसी को किसी तरह की कोई समस्या होगी।
UV visible and infrared, बहुत बढ़िया बढ़िया। नो और स्टूडेंट्स लेस, हाँ लेस होते रहेंगे, बढ़ते रहेंगे, सब खाना वाना खाने चले जा रहे हैं, सबको लग रहा होगा सर ये सब तो अपन पढ़े हुए हैं केमिस्ट्री में भी। हाँ चलो भैया, चलो भैया, चलो भैया, बहुत बढ़िया। देखो यार हम बोलते बोलते हमारे पेट में दर्द हो जा रहा है, तुम लोग यार, तुम लोग यार गायब हो जा रहे हो, कमिटमेंट करके गायब हो जा रहे हो यार। जो लोग कमिटमेंट करके धोखा दे देते हैं वो लोग तो धोखेबाज कहलाते हैं। हम्म, कमिटमेंट किया सब लोग कि लास्ट तक रुकेंगे तो लास्ट तक हिम्मत नहीं हारना है, लास्ट तक रुके रहना। अब हम कह रहे हैं कि मान लो ये तुम्हारे पास ग्राउंड स्टेट में इलेक्ट्रॉन, ठीक है, समझो ये इलेक्ट्रॉन जो है वो कहां है सर, एन इक्वल्स टू वन में है। मैं कह रहा हूं ये हाइड्रोजन एटम है, ये क्या है सर, ये हाइड्रोजन एटम है, एन इक्वल्स टू वन में इलेक्ट्रॉन है। अगर मुझे इस इलेक्ट्रॉन को फ्री इलेक्ट्रॉन बनाना है तो मुझे कितना एनर्जी देना पड़ेगा? अगर मुझे इस इलेक्ट्रॉन को फ्री इलेक्ट्रॉन बनाना है तो मुझे इसको कितना एनर्जी देना पड़ेगा? सर इसके पास यहां पर पोटेंशियल एनर्जी कितना है, टोटल एनर्जी कितना है सर? यहां पर इसके पास टोटल एनर्जी है minus thirteen point six Z square upon N square electron volt. अरे क्लियर? अगर ये हाइड्रोजन एटम में है, अगर ये हाइड्रोजन एटम है, हाइड्रोजन एटम की बात कर रहे हो तो ये टोटल एनर्जी कितना होगा sir, minus thirteen point six electron volt. तो अगर मैं इसको थर्टीन पॉइंट सिक्स इलेक्ट्रॉन वोल्ट की एनर्जी का एक फोटॉन दे दूं, एक फोटॉन दे दूं जिसकी एनर्जी कितनी है थर्टीन पॉइंट सिक्स इलेक्ट्रॉन वोल्ट, इसने इस फोटॉन को एब्जॉर्ब किया और एक्साइट होकर कहां चला गया सर, फ्री इलेक्ट्रॉन बन जाएगा। और जब ये फ्री इलेक्ट्रॉन बन जाएगा, अरे बात समझ आ रही है, तो जिस एनर्जी के फोटॉन के गिरने की वजह से ये इलेक्ट्रॉन फ्री इलेक्ट्रॉन बन जाता है उस एनर्जी को बोला जाता है आयोनाइजेशन एनर्जी। क्या कहते हैं भैया, क्या कहते हैं भैया, आयोनाइजेशन एनर्जी। अरे समझ आ रहा है क्या? The, um, the minimum amount of energy required to an electron to get it free from the atom, to make it free electron. एक इलेक्ट्रॉन को फ्री इलेक्ट्रॉन बनाने के लिए जितनी एनर्जी चाहिए होती है, एक इलेक्ट्रॉन को फ्री इलेक्ट्रॉन बनाने के लिए जितनी एनर्जी चाहिए होती है उस एनर्जी को हम क्या कहते हैं, आयनाइजेशन एनर्जी। और आयनाइजेशन पोटेंशियल क्या होता है, मतलब इस इलेक्ट्रॉन को कितने पोटेंशियल पर एक्सेलरेट कर दिया जाए कि वो यहां से फ्री इलेक्ट्रॉन बन जाए, तो उसको हम आयनाइजेशन पोटेंशियल कह देते हैं। अरे बोलो क्या ये दोनों बातें क्लियर है? क्या ये दोनों बातें क्लियर है? जब तुमसे आयनाइजेशन एनर्जी की बात करेगा तो क्या तुम ये लिख पाओगे कि भैया जिस ऑर्बिट में है उस ऑर्बिट में उसकी जितनी एनर्जी है अगर उतनी ही पॉजिटिव एनर्जी कम से कम तुम उसको दे दो तो इलेक्ट्रॉन फ्री इलेक्ट्रॉन हो जाएगा और वही एनर्जी आयनाइजेशन एनर्जी कहलाती है। उस एनर्जी को बनाने के लिए जितने वोल्ट का पोटेंशियल डिफरेंस चाहिए वो पोटेंशियल डिफरेंस क्या कहलाता है, आयनाइजेशन पोटेंशियल कहलाता है। एकदम क्रिस्टल क्लियर सर, बहुत बढ़िया मास्टर साहब, चलो भैया बहुत अच्छा, वेरी गुड।
अच्छा, अब उसके बाद, अब उसके बाद कहानी आती है एक number of, number of different photons, number of different photon, different photons, number of different photons produced in, produced in de excitation of electron, de excitation of, de excitation of electron. Electron के डी एक्साइटेशन में कितने डिफरेंट नंबर ऑफ फोटॉन्स निकलते हैं। जैसे मानो हम कहे कि हमारा इलेक्ट्रॉन, खूब सारे इलेक्ट्रॉन, सुनना, खूब सारे इलेक्ट्रॉन एक्साइट होकर, सुनो, ये n equals to one है, ये n equals to to है, ये n equals to three है, ये n equals to four है, ये n equals to five है। अब हम कह रहे हैं कि हमारे खूब सारे इलेक्ट्रॉन, सुनो, यहां से कहां गए हैं, पांच में। मैं कह रहा हूं पांच में मेरे पास खूब सारे इलेक्ट्रॉन, सोचो तो जब ये डी एक्साइट होकर वन में आएंगे, जब ये सारे इलेक्ट्रॉन्स डी एक्साइट होकर वन में आएंगे, तो ये बताइए, सुनिएगा मेरी बात ध्यान से सर, आपके वजह से एमिशन स्पेक्ट्रम समझा, अरे कोई बात नहीं, बहुत बढ़िया, अच्छा लगा मुझे। मैं, मैं अगर इतना साधन बना कि आपको ये बात समझ आई तो ये मेरे लिए बहुत गर्व की बात है, समझ रहे, proud moment for a teacher, और वो भी ऑनलाइन पे। तो हाँ, कनिष्क कह रहे हैं sir n into n minus one by two. हाँ बेटा, अभी n into n minus one by two में फंसाते हैं, चिंता मत करो। आ जाओ, देखो पहले काउंटिंग करते हैं फिर उसके बाद फॉर्मूला लगाते हैं, ठीक है बेटा। चलो आ जाओ, देखो तो पांचवें से इसके गिरने की क्या क्या पॉसिबिलिटी हो सकती है। देखो पांच से डायरेक्टली कहां आ सकता है, एक में, फिर पांच से कहां आ सकता है, चार में, फिर चार से कहां आ सकता है, एक में, फिर पांच से चार में, चार से तीन में, फिर तीन से एक में, फिर पांच से चार में, चार से तीन में, तीन से दो में और दो से एक में, फिर उसके बाद कहां, यहां से यहां आ सकता है, फिर यहां आ सकता है, फिर सर कहां सर, फिर कहां सर, यहां आ सकता है, और फिर उसके बाद यहां आ सकता है। हाँ सर, और भी कोई पॉसिबिलिटी है क्या, और भी कोई पॉसिबिलिटी है क्या, सोचो तो, और भी कोई पॉसिबिलिटी है क्या? हाँ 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 हाँ, एक पॉसिबिलिटी और है, यहां गिरा और फिर यहां आया, और भी कोई पॉसिबिलिटी, और भी कोई पॉसिबिलिटी है, और भी कोई पॉसिबिलिटी है, सोचो सोचो भैया, नहीं सर, नहीं सर, नहीं सर, बहुत बढ़िया, देखो बहुत बढ़िया, देखो इतनी पॉसिबिलिटी है। तो देखो यहां पर एक फोटोन मिला, डिफरेंट फोटोन की बात हो रही है एक, यहां पर दूसरा डिफरेंट फोटोन, और ये जो है ये अपने पास तीसरा डिफरेंट फोटोन। अच्छा सर ये देखो तो ये डिफरेंट फोटोन है क्या? नहीं, जो फोटोन यहां से निकलेगा वही फोटोन यहां से निकलेगा, तो ये डिफरेंट नहीं है। ये डिफरेंट है क्या? हाँ सर ये डिफरेंट है, इसको अभी तक हमने मार्क नहीं किया हुआ है। तो ये जो डिफरेंट फोटोन हो गया ये चौथा डिफरेंट फोटोन हो गया, और ये जो डिफरेंट फोटोन हो गया ये पांचवां डिफरेंट फोटोन हो गया। अच्छा सर, अच्छा सर, बहुत बढ़िया सर, बहुत बढ़िया sir, very good sir, very good sir, very good sir. अच्छा ये अपने पास छठा डिफरेंट फोटोन हो गया। और देखो तो, और देखो तो यहां से यहां आने वाले को हम मार्क कर लिया है, और यहां से यहां आने वाले को नहीं मार्क किया है सर। ये हमारे पास कितना हो गया, ये हमारे पास सातवां डिफरेंट फोटोन हो गया, ये हमारे पास सातवां डिफरेंट फोटोन हो गया। तो पांच चौक को बीस, दस डिफरेंट फोटोन होने चाहिए, दस डिफरेंट फोटोन होने चाहिए। अभी कोई मिस हो रहा है, अभी कोई मिस हो रहा है, हाँ एक ये वाला मिस हो रहा है, एक ये वाला मिस हो रहा है, आठवां डिफरेंट फोटोन। और यहां से यहां गिरने वाला हो गया, यहां से यहां गिरने वाला नहीं हुआ, ये अपने पास नौवां डिफरेंट फोटोन और ये हमारे पास दसवां डिफरेंट फोटोन। ये दस डिफरेंट फोटोन है जिनकी एनर्जी अलग अलग होगी। अच्छा सर, क्या ये और ये डिफरेंट फोटोन नहीं है? नहीं सर, जितनी एनर्जी का ये फोटोन देगा उतनी एनर्जी का ये भी फोटोन देगा, डिफरेंट फोटोन नहीं। जितनी एनर्जी का ये फोटोन देगा उतनी एनर्जी का ये फोटोन देगा। अरे दोनों को हमने काउंट कर लिया है क्या? हाँ हाँ, ये गलत काउंट कर लिया, इसको हमने गलत काउंट कर लिया। एक तो मिस हो रहा है, हाँ एक तो मिस हो रहा है। कौन सा वाला मिस हो रहा है? कौन सा वाला मिस हो रहा है? ये पहला हो गया, ये दूसरा हो गया, ये तीसरा हो गया, ये तीसरा हो गया, और भैया ये तीसरा हो गया, ये अपने पास चौथा हो गया, हाँ ये अपने पास चौथा हो गया, हाँ सर। और कौन सा? एक फोटोन का कोई मिस हो रहा है, कौन सा मिस हो रहा है? ये मार्क कर ही लिया है, ये मार्क कर ही लिया है, आठवां ये मार्क कर ही लिया है, ये नौवां मार्क कर ही लिया है, छठा सातवां आठवां नौवां, नौवां नौवां, पांच में से गिरा है कहां? पांच में से गिरा है कहां? पांच में से गिरा है कहां? देखो कोई एक मिस हो रहा है क्या? कोई एक मिस हो रहा है क्या? सर आपके पुराने नोट्स हैं हमारे पास, your mate नमन, हाँ चलो बहुत बढ़िया, पुराने नोट्स है बहुत अच्छा है, पुराने नोट्स है बहुत अच्छा है, बहुत बढ़िया। यार देखो एक फोटोन हम कोई मिस कर रहे हैं, सिंपल यार, चलो एक फॉर्मूला याद कर लेते हैं यार, नंबर ऑफ डिफरेंट फोटॉन्स का n into n minus one by two. इसका एक एप्लीकेशन समझा देंगे अभी तुमको। n कितना है? पांच, पांच में से एक जाएगा कितना? चार, डिवाइडेड बाई टू, तो मतलब पांच गुणे चार डिवाइडेड बाई टू मतलब कितना हो जाएगा? बीस बटे दो, that is equal to दस। दस डिफरेंट फोटॉन्स मिलेंगे। इसमें एक तो हमारे से मार्किंग में छूट रहा है, दस एक हमसे कोई मार्किंग में छूट रहा है, पता नहीं कहां छूट रहा है, छोड़ो अब इसको ढूंढने नहीं जाएंगे। लेकिन ना इसमें एक गेम होता है, इसमें एक गेम क्या होता है कि अगर मान लो मैं तुमसे कह दूं, सुनो, अगर मान लो मैं तुमसे कह दूं कि तुम्हारे जो फोटॉन्स है ना, तुम्हारा जो फोटॉन हो रहा है, photon is de excited from, सुनना ये मेंस में क्वेश्चन पूछा जा सकता है, photons are de excited from, ध्यान से सुनना, photons are de excited from, de excited from n equals to eight to n equals to two, आठवें से दूसरे में गिर रहा है। अगर फोटोन आपका आठवें से दूसरे में गिर रहा है तो बताइए कितने डिफरेंट नंबर ऑफ फोटॉन्स मिलेंगे? Number of different photons, number of different photons बता दो, नंबर ऑफ डिफरेंट फोटॉन्स यहां पर बता दो कितने नंबर ऑफ डिफरेंट फोटॉन्स होंगे। अगर आठ से दूसरे में आ रहे हो तो number of different photons. Girinath formula याद कर लिया, N two minus N one into N two minus N one plus one by two. अरे अब बाप रे, गजब रट्टू तोता हो बे तुम लोग, समझ के भी याद किया करो यार, रटा मत करो भाई, रटा मत करो भाई, एक ही फॉर्मूला याद करो जनरल। अरे यार तुम लोग ना यार एकदम रट्टू तोता हो, मैं कह रहा हूं n into n minus one by two ही याद रखो, बस एन गिनो, एन गिनो, कहां से शुरू हो रहा है, दो तीन चार पांच छह सात आठ, दो से लेकर आठ गए, ऐसे सुनो ना, एक दो तीन चार पांच छह सात, कितने एनर्जी लेवल है सर? सात एनर्जी लेवल है। तो क्या हो जाएगा sir? Seven into seven minus one divided by two. अरे यार तो सात में से एक जाएगा छह, सात छह के बयालीस, बयालीस बटे दो मतलब इक्कीस, इक्कीस डिफरेंट फोटॉन्स मिलेंगे। प्लीज लाइट भी पढ़ाएंगे ना? हाँ बेटा लाइट भी पढ़ाएंगे, चिंता मत करो, लाइट भी पढ़ा देंगे, काहे परेशान हो रहे हो? सही है, लाइट भी पढ़ाएंगे, लेकिन लास्ट में पढ़ाएंगे एकदम लाइट, जब एग्जाम एकदम करीब आ जाएगा तब, क्योंकि अभी लाइट पढ़ाने का कोई खास मतलब है नहीं, बहुत ज्यादा समय लेता है और साला सवाल दो ही आता है। हाँ, सीखने के पर्पज से लाइट पढ़ा देंगे और भौकाली लाइट पढ़ा देंगे, मजा आ जाएगा तुमको कि हाँ मास्टर ने लाइट पढ़ाया है, समझ रहे हो क्या? Hello Pushpa sir, Pushpa sir चले गए बेटा, पुष्पा सर गए कि कमेंट में आए पुष्पा सर? कमेंट में भी तो नहीं आए। हाँ चलो ये तरीका, यही फॉर्मूला याद रखो तुम, नंबर ऑफ ऑर्बिट्स गिन लिया करो आठ से लेकर दो के बीच में भैया, आठ से लेकर दो के बीच में नंबर ऑफ ऑर्बिट्स गिन लिया करो, दो से आठ चले जाओ सात ऑर्बिट्स हो जाएंगे, सात ऑर्बिट्स हो जाएंगे, तो seven into seven minus one divided by two. हाँ ठीक है भाई, सही है, सुन लिए भाई, तुम्हारी बात सुन लिए भाई, ऐसे क्यूट सा फेस मत बनाओ, पढ़ा देंगे, ठीक है। ये हो गया हमारे पास पूरा का पूरा एटम, यहां हमारा एटम खत्म हो जाता है। अब इसके बाद एटम के सवाल लगाते हैं, एक दो छोटे छोटे टॉपिक्स बचे हैं एटम के, अभी वो सिखाऊंगा, उससे भी सवाल पूछा है जेईई मेंस से, उससे भी सवाल पूछा है जेईई मेंस से, बढ़िया बढ़िया सवाल पूछे हैं। अभी ये देखो, ये सवाल देखो, ये सवाल देखो, क्या कह रहा है ये सवाल। चलो सवालों के पीछे टाइम देंगे और तुमसे सवाल लगवाएंगे। सवाल क्या कह रहा है भैया? सवाल कह रहा है कि in Bohr's atomic model the electron is assumed to revolve in orbit of radius 0.5 angstrom. If the speed of the electron is 2.2 into 10 to the power 6 meter per second, then the current associated with the electron will be. कितना करंट एसोसिएट होगा, कितना करंट एसोसिएट होगा? करंट कैसे निकालोगे सर? करंट कैसे निकालोगे? देख रहे हो करंट वाला सवाल पूछ लिया। I equals to कितना होता है sir? Q by T. Sir charge कितना है सर? E। टाइम कितना है sir? 2 pi r divided by V, तो EV upon 2 pi r. E कितना है भैया? चार्ज ऑफ इलेक्ट्रॉन कितना है सर? 1.6 into ten to the power minus nineteen. Velocity कितना है? वेलोसिटी कितना है? वेलोसिटी कितना है बोलो भैया? वेलोसिटी है 2.2 या 22 into ten to the power 5 metre per second. अच्छा डिवाइडेड बाई, देखो समझ आ रहा है ना, 22 into ten to the power 5 लिख दिए, डिवाइडेड बाई 2 पाई की जगह क्या लिख लिया सर? 22 बाई 7। अच्छा सर बहुत बढ़िया। रेडियस कितना है? 0.5 एंगस्ट्रॉन, मतलब 5 into ten to the power minus eleven, 5 into ten to the zero point five into ten to the power minus ten, तो हम लिख लिए 5 into ten to the power 11। अच्छा सर इससे क्या फायदा होगा? 22 से कितना हो गया सर? 11। अच्छा 7 ऊपर चला जाएगा, पांच दूना दस हो गया, ten to the power minus ten हो गया, तो हमारे पास कितना हो गया सर? 11 से ये 2 से कट जाएगा क्या? 2 से कट जाएगा, 0.8 हो जाएगा। अच्छा नहीं नहीं मत काटो मत काटो मत काटो मत काटो, कोई फायदा नहीं होगा। करंट निकाल सकते हो? हाँ सर, पांच दूना दस, देखो seven into one point six into eleven into ten to the power minus nineteen into ten to the power minus nineteen plus five, ठीक है, और प्लस टेन। अरे क्लियर है क्या? तो आई की वैल्यू अपने को मिल जाएगी क्या? बोलो भैया आई की वैल्यू मिल जाएगी क्या? कितना सर? 10 5 15, 15 4 19, Ten to the power minus two milli ampere में पूछ रहा है वैल्यू कितना होगा। तो ग्यारह सते सतहत्तर multiplied by one point six into ten to the power minus पंद्रह पंद्रह चार उन्नीस माइनस फोर। अब इसको सॉल्व कर लो, जो आंसर आ जाए उतना एम्पियर, और मिली एम्पियर करना है तो ten to the power minus three से और डिवाइड कर दो। अच्छा तनिष्क सिंह कह रहे हैं सर चैट देख लो। हाँ बेटा देख रहे हैं चैट, बोलो क्या कहना चाह रहे हो तनिष्क सिंह? फिजिक्स का, यस सर। कौन सा चैट दिखा रहे हो भैया? फिजिक्स का चैट देख लो। किसका चैट दिखा रहे हो भाई तनिष्क सिंह, किसका चैट दिखा रहे हो बेटा? चैट देख लूं या देख लो? हाँ भाई चलो आ जाओ, कोई बात नहीं, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया, वेरी गुड वेरी गुड। चलो आ जाओ आ जाओ बच्चों आ जाओ। देखो आसान सवाल कर सकते थे, इस क्वेश्चन में कोई खास बात नहीं थी। और देखो और सवाल देखो, ये क्या कह रहा है, ये क्या कह रहा है, a small particle of mass m moves in such a way that its potential energy U equals to, potential energy कितना दे रखा है sir, one upon two m omega square r square, where omega is constant, r is the distance of the particle from origin. Assuming Bohr's quantization of momentum and circular orbit, the radius of nth orbit will be proportional to. Radius of nth orbit क्या होगा? Radius of nth orbit क्या होगा? Nth orbit का रेडियस क्या निकलेगा? तो जब तक आपको फोर्स का, सर नेम लिखिए वरना सो, नाम लिखिए वरना सो जाऊंगा। क्या नाम लिखूंगा? पागल वागल हो क्या? हाँ चलो आ जाओ। देखो सर 11 कैसे आएगा, अनुज दीक्षित कह रहे हैं 11 भी आएगा बेटा, कहां है चिंता कर रहे हो, 11 भी आएगा, 11 भी आएगा, चिंता करने वाली कोई बात नहीं है, चिंता करने वाली कोई बात नहीं है, 11 भी आएगा, ठीक है। चलो भाई आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ भाई आ जाओ, बहुत बढ़िया बेटा, चलो आ जाओ। देखो भैया यहां सवाल देखो, u equals to one upon two m omega square r square है, one upon two m omega square r square है, तो f निकालो। देखो क्या निकल के आ रहा है, f की प्रोपोर्शनलिटी क्या आ रही है, तो f equals to क्या होता है sir, du by d r. ओहो हो, F equals to क्या होता है sir, du by d r minus sign के साथ। तो जब इसको सॉल्व करेंगे तो one upon two m omega square constant है, ये कितना हो जाएगा टू are, to से टू कट जाएगा, और एफ इक्वल्स टू जैसे ही दिखा ना तुमको एम आर ओमेगा स्क्वायर, जैसे ही दिखा F equals to m r omega square, तुरंत समझ जाओ कि radius is directly proportional to n square के है, radius is directly proportional to n square के है, मतलब सी जो है ये हमारे पास सही आंसर हो जाएगा। अरे बोलो समझ आ रहा है क्या? एन जो होगा ये हमारे पास सही आंसर हो जाएगा। और भाई साहब, और भाई साहब R is directly proportional to n square हो जाएगा। जैसे ही फोर्स हमारा सेंट्रीफ्यूगल फोर्स के बराबर निकल कर आया, तुरंत हम समझ गए कि ये फोर्स कोई इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स है जो किसको बैलेंस कर रहा है, सेंट्रीफ्यूगल फोर्स को बैलेंस कर रहा है। और इसी को बैलेंस करने से हम रिलेशन निकाले थे R is directly proportional to n square by Z. अरे ठीक है, अरे ठीक है, अरे ठीक है, चले भाई आगे बढ़े, इससे ज्यादा कुछ करने की जरूरत ही नहीं है यार, डायरेक्टली रिजल्ट आ जाएगा, डायरेक्टली रिजल्ट आ जाएगा। चलो आओ अगले सवाल की तरफ चलते हैं। अगला सवाल क्या है? अगला सवाल है the angular momentum for the electron in Bohr orbit is L. If the electron is second, if the electron is to revolve in second orbit of hydrogen atom, then the change in angular momentum will be, then the change in angular momentum will be, then the change in angular momentum will be. बताओ इसका क्या आंसर होगा, इसका आंसर बताओ, इसका आंसर बताओ। आपसे कहा जा रहा है कि the angular momentum for the electron in Bohr's orbit is L. If the electron is to revolve in second orbit of hydrogen atom, then the change in angular momentum. Angular momentum में कोई चेंज होगा क्या? एंगुलर मोमेंटम में कोई चेंज होगा क्या? अगर सेकंड ऑर्बिट में, मान लो ये न्यूक्लियस है, सेकंड ऑर्बिट में इलेक्ट्रॉन रिवॉल्व कर रहा है, तो एंगुलर मोमेंटम का डायरेक्शन किधर होता है सर? एंगुलर मोमेंटम का डायरेक्शन किधर होता है सर? आउटवर्ड। अगर एंगुलर मोमेंटम का डायरेक्शन आउटवर्ड है तो हमेशा ही आउटवर्ड रहेगा ना भाई। एंगुलर मोमेंटम अपना डायरेक्शन थोड़ी चेंज कर लेगा। समझो ना, तुमसे क्या पूछ रहा था? Angular momentum for the electron in Bohr's orbit is L. Bohr की किसी सेकंड ऑर्बिट में एंगुलर मोमेंटम एल है। If the electron is to revolve in second orbit of hydrogen atom, then the change in angular momentum will be. बोलो भाई, अगर बोर के ऑर्बिट में है और वो सेकंड ऑर्बिट में घूम रहा है तो एंगुलर मोमेंटम में चेंज कितना होगा? एंगुलर मोमेंटम में चेंज कितना होगा? कुछ तो गड़बड़ है सवाल में। The angular momentum for the electron in Bohr's orbit is L. Bohr's orbit is L. Bohr's orbit कौन सा orbit? If the electron is to revolve in the second orbit of hydrogen atom, then change in angular momentum is, ठीक है। If the, if the electron is to revolve in second orbit of hydrogen atom, then the change in angular momentum. अच्छा, किसी ऑर्बिट से किसी ऑर्बिट में जा रहा होता तो बात समझ आती, किसी ऑर्बिट से किसी दूसरे ऑर्बिट में जा रहा होता तो समझ आती। अगर सेकंड ऑर्बिट में ही गोल घूम रहा है, जैसे यहां पे ये नहीं कह रहा in the Bohr's first orbit, अगर ये कह देता, सोचो अगर ये फर्स्ट ऑर्बिट कह देता, फिर एक्साइट होकर इलेक्ट्रॉन सेकंड ऑर्बिट में गया, तो एंगुलर मोमेंटम जो होता है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू एन के होता है। तो जब फर्स्ट ऑर्बिट में था तो इनिशियल मोमेंटम एल था, और सेकंड ऑर्बिट में गया तो टू एल हो गया। वहां शायद फर्स्ट ऑर्बिट होना चाहिए, वहां शायद फर्स्ट ऑर्बिट होना चाहिए जो मिसिंग है। तो भैया अपने पास क्या हो जाएगा, L final minus L initial that is equal to L final minus L initial that is equal to, sir ये एल के बराबर, तो ये एल हो जाएगा। बोर्स फर्स्ट ऑर्बिट में एल है और अगर वो सेकंड ऑर्बिट में घूम रहा है तो कितना होगा, तो आपके पास आंसर भैया एल हो जाएगा, ठीक है। और अगर ये केवल सेकंड ऑर्बिट में ही है तो आंसर आपका जीरो हो जाएगा, ठीक है। चलो आ जाओ आगे बढ़ते हैं, अगले सवाल की तरफ चलते हैं। ये देखो ये क्या कह रहा है, the magnetic moment of electron revolving in an orbit around the nucleus with an orbital angular momentum is given by, orbital angular momentum is given by, बोलो भैया कौन सा आंसर सही है, कौन सा आंसर सही है? ये तो सबको रटा होता है यार, ये तो सबको रटा होता है कि इसका आंसर क्या है sir, minus of E by two M into L vector. Angular momentum और मैग्नेटिक मोमेंट दोनों का डायरेक्शन अलग अलग होता है। कैसे अलग अलग होता है समझना। अरे भैया जब तुम बोर्स मैग्नेटॉन पढ़ते हो बारहवीं क्लास में, बोर्स मैग्नेटॉन पढ़ते हो magnetic effect of electric current में, तो वहाँ निकल कर आता है कि मैग्नेटिक मोमेंट जो होता है वो minus of E by two M into L vector के बराबर होता है। कैसे होता है वो भी मैं समझा रहा हूँ, समझो समझो भैया। ये तुम्हारे पास, ये तुम्हारे पास क्या है सर, ये तुम्हारे पास न्यूक्लियस है। इस न्यूक्लियस के चारों तरफ इलेक्ट्रॉन ऐसे गोल गोल घूम रहा है। देख बेटा, देख बेटा, समझना इस बात को। इस न्यूक्लियस के चारों तरफ ये इलेक्ट्रॉन जो है ये गोल गोल घूम रहा है। अच्छे से सुनना, अच्छे से समझना। अगर ये इलेक्ट्रॉन इस न्यूक्लियस के चारों तरफ गोल गोल घूम रहा है, इसका मास m है, तो समझो एंगुलर मोमेंटम मास के हिसाब से एमवीआर ऐसे घूम रहा है सर आउटवर्ड। अच्छा, जो मैग्नेटिक मोमेंट होता है वो करंट के हिसाब से होता है, तो करंट तो इसमें ऐसे चल रही है। अगर करंट ऐसे चल रही है तो मैग्नेटिक मोमेंट का डायरेक्शन कैसा आएगा सर, इनवर्ड आएगा। तो दोनों के बीच में ये माइनस साइन इंडिकेट करता है डायरेक्शन। अब उसके बाद सवाल पैदा होता है sir E by two M क्या है। तो अगर हम मैग्नेटिक मोमेंट की बात करें तो मैग्नेटिक मोमेंट क्या होता है sir, I into A. I को हम क्या लिख सकते हैं, क्यू बाई टी। अगर इलेक्ट्रॉन है तो ई लिख सकते हैं, यहां लिख सकते हैं two pi R by time period की जगह। देखो चलो आज तो मैं सिखा देते हैं कैसे आता है। ई बाई यहां पर क्या लिखेंगे सर, टी। ठीक है भैया, एरिया को क्या लिखेंगे सर, पाई आर स्क्वायर. तो देखो भाई यहां पे हम क्या लिखेंगे, टी की जगह sir two pi R by V ऊपर चला जाएगा और यहां पर पाई आर स्क्वायर. इस पाई से ये पाई कट जाएगा, तो भैया मैग्नेटिक मोमेंट जो आता है वो हमारे पास आ जाता है कितना, आर से स्क्वायर कट जाता है sir E V R by two. अब हम कह रहे हैं इसमें मास से मल्टीप्लाई और मास से डिवाइड कर दो, तो एम इक्वल्स टू कितना हो जाता है सर, ये कैपिटल एम जो मैग्नेटिक मोमेंट है ये बराबर हो जाता है E by two M into M V R. देखना E by two M into M V R, और एम वी आर ही तो एंगुलर मोमेंटम है, और एम वी आर अगर एंगुलर मोमेंटम है तो एम इक्वल्स टू कितना होगा sir, E by two M into angular momentum that is L. Magnetic moment को यहां म्यू से डिनोट किया है और मैंने एम से डिनोट किया है। बस मेरे प्यारे मित्र, मेरे प्यारे भाई, इतना सा ही अंतर है। बोलो हमारी बात समझ आ रही है? Magnetic moment direction of current के हिसाब से चलता है और angular momentum direction of electron के हिसाब से चलता है। तो अगर इलेक्ट्रॉन क्लॉकवाइज घूम रहा है तो करंट एंटी क्लॉकवाइज चलेगी, अगर इलेक्ट्रॉन एंटी क्लॉकवाइज घूम रहा है तो करंट जो है वो क्लॉकवाइज चलेगी। अरे बोलो बात समझ आ रही है क्या? अरे बोलो बात समझ आ रही है क्या? यस या नो में जवाब देना, जल्दी बोलो भैया, जल्दी बोलो भैया, जल्दी बोलेंगे भाई साहब, फटाफट आंसर करो, फटाफट आंसर करो। हाँ भाई क्रिस्टल क्लियर है, यस सर। चलो सर बी ऑप्शन अपने पास सही ऑप्शन हो गया। 2023 का सवाल था, बिना मतलब है 4 नंबर दे रही है जेईई मेंस, ठीक है।
सर इसमें भी और रिड्यूस्ड हुआ है ना सर? हाँ सिलेबस और रिड्यूस हुआ है भाई, सिलेबस और रिड्यूस हुआ है। माइनस कैसे सर? माइनस ऐसे, माइनस ऐसे कि एंगुलर मोमेंटम का डायरेक्शन अगर इलेक्ट्रॉन ऐसे घूम रहा है तो आउटवर्ड, तो करंट कैसे जाएगा इलेक्ट्रॉन के अपोजिट, तो मैग्नेटिक मोमेंट का डायरेक्शन इनवर्ड। दोनों के बीच में जो एंगल है वो 180 डिग्री का है। तो जब इसी वजह से वेक्टर फॉर्म लिखा जाता है इसका, तो वैसे लिखा जाता है m vector equals to minus of E by two M into L vector. अरे बोलो बल्ले पड़ रहा है क्या? अरे बोलो बच्चा बात समझ आ रही है क्या? अरे बोलो बात समझ आ रही है क्या? हाँ वीरम चेन्नई, वीरम चेन्नई आशीष अभी तक लगे हुए, बहुत बढ़िया बेटा, बहुत बढ़िया। ऐसे पढ़ते रहो तभी तो सिलेक्शन की दहलीज तक पहुंचोगे, तभी तो मजा आएगा पढ़ने और पढ़ाने दोनों का। हाँ भाई चलो मित्र, चलो चलो चलो, आ जाओ आ जाओ आ जाओ बच्चा, आ जाओ मेरे प्यारे शेर, आ जाओ, तुम्हें सिखाते हैं सब पढ़ाते हैं। ये देखो ये सवाल क्या कह रहा है, बहुत सारे सवाल लगाने हैं बोर्स ऑर्बिट के, बहुत सारे क्वेश्चन करने हैं, ठीक है। ये सवाल अगर हमको अच्छे से फील आ गया तो हम बोलेंगे भारत माता की जय। देखो क्या सवाल कह रहा है, if Bohr's atomic model of hydrogen, let K, P and E are the kinetic energy, potential energy and total energy of the electron respectively, choose the correct option when the electron undergoes the transition to a higher level. अगर हायर लेवल के ट्रांजिशन में जा रहा है तो क्या कहानी इसमें से सही होगी? All kinetic, potential and E increases, kinetic decreases, P and E increases, potential decreases, K and E increases, K increases, P and E decreases. जल्दी बोलो कौन सा आंसर सही है, कौन सा आंसर सही है, कौन सा आंसर सही है? देखते हैं जी किसका ऑब्जर्वेशन अच्छा है, किसका ऑब्जर्वेशन अच्छा है। देखिए कौन इसका आंसर सही से कर पाता है, बोलो भाई। चलो भैया समय शुरू हो गया तुम्हारा, अब फटाक से आंसर करो तो, फटाक से आंसर करो तो देखो कौन कर पाता है। सर आपका नाम बहुत सही है, फिजिक्स क्या ब्रह्मा हो। अच्छा भाई, अच्छा भाई, thank you यार, thank you भाई, thank you, thank you so much. चल भाई आ जाओ, यहां देखो, यहां देखो, ये कॉन्सेप्ट बताओ, यहां जो सिखा रहे हैं इसका आंसर करो, इसका आंसर करो, देखे कौन कर पाता है, कौन कर पाता है। All kinetic potential and total energy increases. अच्छा अच्छा, हाँ भैया बहुत बढ़िया। चलो देखो क्या है भाई, क्या है भाई, चलो फॉर्मूला लिखो जरा। तो काइनेटिक एनर्जी क्या होता है सर? काइनेटिक एनर्जी होता है सर, काइनेटिक एनर्जी होता है sir 13.6 Z square upon N square electron, 13.6 Z square upon N square electron. ठीक है भैया, चलो भाई साहब बहुत बढ़िया। अच्छा सर पोटेंशियल एनर्जी क्या होता है? Potential energy minus twenty seven point two Z square upon N square electron volt. Total energy कितना sir? Minus thirteen point six Z square upon N square electron volt. सुनना बहुत ध्यान से, बहुत अच्छे से सुनना, बहुत अच्छे से सुनना। जिसने ए आंसर किया, जिसने बी आंसर किया, सबका सम्मान होगा। जैसे हम ऊपर जाएंगे हमारा एन बढ़ेगा, हमारी काइनेटिक एनर्जी घटेगी, याद रखना काइनेटिक एनर्जी घटेगी। जैसे हम ऊपर जाएंगे हमारा एन, हमारा एन बढ़ेगा, पोटेंशियल एनर्जी हमारा एन बढ़ेगा, पोटेंशियल एनर्जी बढ़ेगी कि घटेगी? अरे नेगेटिव साइन लगा हुआ है, अरे हमारे पास नेगेटिव साइन लगा हुआ है, इस वैल्यू को भूल जाओ, इस वैल्यू को भूल जाओ, चलो अभी नेगेटिव को भूल जाओ, अभी नेगेटिव को भूल जाओ। अच्छा मान लो अगर यहां पॉजिटिव होता, तुम एन बढ़ाते तो तुम्हारी पोटेंशियल एनर्जी घटती, लेकिन नेगेटिव लग गया तो उल्टा हो गया। माइनस चार is greater than minus two, minus चार is greater than minus two, true और फॉल्स? Sir false. माइनस टू बड़ा हो जाएगा, माइनस चार छोटा हो जाएगा, तो ये वैल्यू कम नेगेटिव हो जाएगी। अरे बात समझ आ रही है? तो आपकी पोटेंशियल एनर्जी बढ़ जाएगी, आपकी टोटल एनर्जी बढ़ जाएगी, आपकी काइनेटिक एनर्जी घट जाएगी। तो कौन सा आंसर होगा? K decreases, P and E increases and B will be the right answer, B will be the right answer. अरे बोलो समझ आया क्या? अरे बोलो समझ आया क्या? यस या नो में जवाब देना, यस या नो में जवाब देना। बताओ क्या यहां तक कहानी समझ आ रही है? विराट कोहली फैन क्लब कह रहे हैं सर आप लाटूर सिटी ऑफ महाराष्ट्र को जानते हो क्या? उसे मिनी कोटा के नाम से जानते हैं, यहां ज्वाइन कर लो। अरे पगले हो क्या? हम जहां हैं सुव्यवस्थित एकदम बढ़िया मस्त मौज में पढ़ा रहे हैं और तुम मौज में पढ़ रहे हो। मैच, यस सर। सर काश आप संस्कृत भी पढ़ाते। अरे वाह, संस्कृत भी पढ़नी है क्या भैया? हाँ चलो मित्र, चलो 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 भैया आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ मेरे, आ जाओ मेरे बच्चों। चल भाई देखिए यहां पर आगे बढ़ते हैं और सवाल करते हैं। ये देखो ये भी एक अच्छा क्वेश्चन है। कहा जा रहा है if one were to apply Bohr's model to a particle of mass m and charge q moving under the influence of magnetic field B, the energy of the charge particle in the nth level will be. Nth level में एनर्जी क्या होती? अगर हम मैग्नेटिक फील्ड में मूव कराते, अगर हम चार्ज पार्टिकल को मैग्नेटिक फील्ड में मूव कराते तो एनथ ऑर्बिट में एनर्जी क्या होती? मैग्नेटिक फील्ड में मूव कराते सर तो पोटेंशियल एनर्जी होती ही ना, बस कौन सी एनर्जी होती सर? काइनेटिक एनर्जी होती। तो क्या होता सर? क्यू वी बी सर ये बराबर होता M V square by R के। अरे क्लियर है sir. If one were to apply Bohr's model to a particle of mass m and charge q moving under the influence of magnetic field, तो हम कह रहे हैं कि इसमें वन बाई टू से मल्टीप्लाई, इसमें वन बाई टू से multiply, M one upon two M V square को काइनेटिक एनर्जी लिख लो, one upon two M V square को काइनेटिक एनर्जी लिख लो, तो ये कितना हो जाएगा? Q V B R divided by two, Q V B R divided by two. अच्छा सर, अच्छा सर, अच्छा बहुत बढ़िया सर। और एक फॉर्मूला हम जानते हैं बोर्स पोस्टुलेट, वो क्या होता है? M V R equals to N H by two pi, M V R equals to N H by two pi. तो यहां से वी आर देखो क्या होता सर, वी आर हो जाता है N H by two pi M. अरे बोलो समझ आया क्या? अरे बोलो भैया समझ आया क्या? आप सोच रहे होगे मास्टर साहब आप तो अप्रोच कर ले जा रहे हो, हमको कैसे पता चलेगा?
हम कह रहे हैं कुछ बदला थोड़ी है, जो तुम पढ़ के आए हो इलेक्ट्रिक फील्ड में वही क्या हो रहा है मैग्नेटिक फील्ड में। जहां इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स गोल घुमाने के लिए रिस्पॉन्सिबल था, वही क्या हो गया सर, मैग्नेटिक फोर्स हो गया। तो magnetic force Q V B sine theta होता है, तो भैया यहां थीटा 90 डिग्री होगा, साइन 90 की वैल्यू 1, तो Q V B equals to M V square by R. अब तो भाई गोल घूम रहा है तो सेंट्रीफ्यूगल फोर्स तो एमवी स्क्वायर ही रहेगा, तो ये अपने पास MV square by are हो गया। अरे क्लियर है, वन बाई टू से मल्टीप्लाई कर दिया, दोनों तरफ काइनेटिक एनर्जी मिल गई। अब जब इलेक्ट्रोस्टैटिक की बात हो रही थी तो वहां पे पोटेंशियल एनर्जी भी आ रहा था, वहां पर काइनेटिक भी आ रहा था, वहां टोटल भी आ रहा था। यहां एक ही एनर्जी होगा और वो कौन सा होगा, काइनेटिक। अरे क्लियर है क्या? सोचो इसका क्या आंसर होगा, सोचो इसका क्या आंसर होगा। नहीं भाई लाटूर वाटूर तो नहीं जानता हूं मैं, लाटूर तो नहीं जानता हूं भाई विराट कोहली। इसका आंसर बताओ फटाक से, इसका आंसर बताओ फटाक से। चलो भाई जल्दी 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 शुरू हो जाओ, आंसर बताओ यार, आंसर बताओ भाई। ऐसे करोगे तो कैसे काम चलेगा, आंसर ही नहीं बताते हो तुम लोग यार। सब तो मैंने रख दिया यहाँ पे, सब तो रख दिया। सर काइनेटिक एनर्जी क्या हो जाएगा सर, काइनेटिक एनर्जी क्या हो जाएगा सर, हम क्यू बी बाई टू और आर की जगह क्या लिख लेंगे, वी आर की जगह क्या लिख लेंगे sir, N H by two pi M लिख लेंगे। अरे भैया काइनेटिक एनर्जी निकल गया, क्या निकल गया, क्या निकल गया, H Q B by four pi M, H Q B by four pi M into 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 N. अरे क्लियर है क्या, H Q B by four pi M into N. बहुत बढ़िया, बी जो है ये हमारे पास सही आंसर हो गया। क्या बात है यार, क्या बात है यार। सर हमको आपसे कैसे भी मिलना है, ठीक है भाई मिल लेंगे यार, काहे चिंता कर रहे हो, कहां कर रहे हो तुम्हारा Naman, your mate Naman, where from you. चले भैया चले भैया चले भैया चले भैया, चलो सर चलो सर चलो सर। अब आ जाओ इस पर, यह भी एक बहुत अच्छा क्वेश्चन है, यह भी बहुत अच्छा क्वेश्चन है। क्या कह रहा, क्या कह रहा, hydrogen atom from excited state come to the ground state by emitting a photon of wavelength lambda, the value of principal quantum number n of the excited state will be, the value of the principal quantum number n of the excited state will be. अरे क्लियर है, सोचो, hydrogen atom from excited state comes to ground state by emitting a photon of wavelength lambda, the value of principal quantum number n of the excited state will be. तो हम कह रहे हैं सर हम जानते हैं 1 by lambda equals to R Z square. Hydrogen atom की बात हो रही है सर, z की वैल्यू 1, तो 1 अपॉन छोटा का स्क्वायर माइनस बड़ा का स्क्वायर, ग्राउंड स्टेट में आ रहे हैं सर 1 हो गया, minus one upon N square हो गया। ले भाई अरे ये क्या सवाल है, क्या टाइम पास है, एन निकालना है। 25 जनवरी सेकंड शिफ्ट 2023 में पूछा गया था। अरे कौन सा कठिन बात है sir, one by R lambda equals to one minus one upon N square, तो one upon N square master साहब वन माइनस आर लैम्डा, ओहो ओहो, तो यहां से क्या हो जाएगा sir, N square equals to R lambda upon R lambda minus one, R lambda upon R lambda minus one. ला भैया, तो एन की वैल्यू कितनी? अरे मास्टर साहब R lambda upon R lambda minus one, R lambda upon R lambda minus one, B answer, B answer. सोच कितना टाइम पास क्वेश्चन है, इन सारे क्वेश्चंस को करने में कोई दिक्कत हो सकती है क्या? लेकिन एक तो बात हम बताएं, तुम लोग मेहनत नहीं कर रहे हो यार, अब तुम लोग आंसर नहीं कर रहे हो ढंग से। पहले जितना ईमानदारी से पेपर पेन लेके बैठ के आंसर कर रहे थे, अब उस हिसाब से आंसर नहीं कर रहे हो, मजाक नहीं। ठीक है भाई, देख लो यार, अच्छे से पढ़ लो, अच्छे से पढ़ लो। अगला टॉपिक देखो, बहुत प्यारा टॉपिक है, बहुत प्यारा टॉपिक है ये, recoil speed of atom. Recoil speed of atom क्या है? रिकॉइल स्पीड ऑफ एटम क्या है समझना, बहुत प्यार से समझा रहा हूं, बहुत प्यार से पढ़ना, बहुत अच्छा लगेगा सीख के। देखो हम कह रहे हैं, हम कह रहे हैं क्या कि मान लो ये तुम्हारे पास एटम है, ये न्यूक्लियस है एटम का, ठीक है, इलेक्ट्रॉन एक्साइट होकर किसी हायर एनर्जी लेवल में गया हुआ, सारे एनर्जी लेवल्स मैं यहां पे बना दे रहा हूं, सुनो ध्यान से सुनो। मैं कह रहा हूं कि मेरा इलेक्ट्रॉन एक्साइट होकर किसी हायर एनर्जी लेवल में गया हुआ है, मेरा इलेक्ट्रॉन मेरे बच्चे मेरे शेर यहां पर रखा हुआ है। सोच, अगर ये इलेक्ट्रॉन यहां से डी एक्साइट हो रहा है तो एनर्जी एमिट कर रहा है, कितनी एनर्जी दे रहा है? अगर ये इलेक्ट्रॉन यहां से यहां गिर रहा है तो ये कुछ एनर्जी एमिट कर रहा है सर, कुछ फोटॉन एमिट कर रहा है। ये एनर्जी कितनी है सर? ये एनर्जी एच सी बाई लैम्डा है। सुनना, अगर ये इलेक्ट्रॉन यहां से यहां डी एक्साइट हुआ तो इसने कितनी एनर्जी दी सर? ये एनर्जी दी एच सी बाई लैम्डा। सुनो बहुत अच्छे से सुनना, बहुत तगड़ा सा कॉन्सेप्ट सिखा रहा हूं यहां पे। ये जो एच सी बाई लैम्डा है ये किसकी एनर्जी लिख रहे हो? ये किसकी एनर्जी लिख रहे हो सर? ये इलेक्ट्रॉन जो डी एक्साइट हुआ है ना, ये इलेक्ट्रॉन जो डी एक्साइट हुआ है ना, ये वो एनर्जी है। अरे बात समझ आ रही है? ये उस एनर्जी का फोटॉन है। अब समझो, जैसे मैं कहूं कि एक इलेक्ट्रॉन है वो सेकंड, वो फर्स्ट एक्साइटेड स्टेट से ग्राउंड स्टेट में आया। सुनो, चलो देखो, आओ समझो, थोड़ा सा डेटा के साथ बात करते हैं, थोड़ा डेटा के साथ बात करते हैं। हाँ भाई चलो देखो, मैं कह रहा हूं कि मेरा एक इलेक्ट्रॉन यहां पर था, ये n equals to one है, ये n equals to to है, ये n equals to three है। मैं कह रहा हूं कि मेरा इलेक्ट्रॉन 2 से 1 में आया, मेरा इलेक्ट्रॉन 2 से 1 में आया तो इसने कुछ फोटॉन एमिट किया, ये फोटॉन की एनर्जी कितनी होगी? समझो, इस फोटॉन की एनर्जी कितनी होगी? याद से बढ़िया से सोच समझ के आंसर करना।
सर अगर मैं इस फोटोन के एनर्जी की बात करूं, बहुत अच्छे से सुनना, बहुत अच्छे से आंसर करना, बहुत बढ़िया टॉपिक है, इससे अच्छा सवाल पूछा गया, ठीक है। अरे बहुत बढ़िया, V equals to M, V equals to E by M C, रट डाले हो तुम लोग एकदम से, रट डाले हो एकदम से तुम लोग। तो सोचो क्या होता है भैया कि जब ये एनर्जी जाती है ना, ये इलेक्ट्रॉन डी एक्साइट होता है। जब इलेक्ट्रॉन डी एक्साइट होता है तो ये एनर्जी दो लोगों के पास की होती है, दो लोगों की एनर्जी होती है। एक भैया इस एटम की एनर्जी होती है और एक इस इलेक्ट्रॉन की एनर्जी होती है। अरे बात समझ रहे हो, इस एनर्जी की वजह से जो एच सी बाई लैम्डा की एनर्जी यहां से निकल रही है, इस H C by H C by lambda की एनर्जी से इस, इसको मोमेंटम मिलता है। अरे बात समझ रहे हो, ये जो तुम टू से वन में आते हो तो तुम कहते हो कि टेन पॉइंट टू इलेक्ट्रॉन वोल्ट का फोटॉन निकला, इसका मतलब क्या है? ये क्या है? ये एनर्जी ऑफ फोटॉन है केवल क्या? एनर्जी ऑफ फोटॉन है केवल क्या? नहीं सर, ये डी एक्साइटेशन की वजह से हो रहा है, ये फोटॉन प्लस एटम दोनों की बात हो रही है। अरे बात समझ रहे हो, ये दोनों की बात हो रही है। मोमेंटम कितना? मोमेंटम सर कितना? Momentum sir H by lambda. तो जो एच बाई लैम्डा मोमेंटम आ रहा है, अरे भैया इनिशियल मोमेंटम कितना था? इनिशियल मोमेंटम कितना था? जीरो। तो फाइनल मोमेंटम भी कितना रहेगा? जीरो। अरे समझ आया? अरे बात समझ आ रही है। तो इलेक्ट्रॉन के पास मोमेंटम कितना है सर? एच बाई लैम्डा। तो वही किसके बराबर होगा सर? वो बराबर होगा मोमेंटम ऑफ एटम। किसके बराबर होगा सर? वो बराबर होगा सर मोमेंटम ऑफ एटम के, एक दूसरे के ऑपोजिट डायरेक्शन में। अरे समझ आ रहा है क्या? अरे समझ आ रहा है क्या? यस सर, बहुत बढ़िया। तो मोमेंटम ऑफ एटम क्या होता है सर? मास इनटू वेलोसिटी। हम कह रहे हैं इसमें सी से मल्टीप्लाई कर दो, सी से डिवाइड कर दो। एच सी बाई लैम्डा को क्या लिख सकते हो सर? एनर्जी लिख सकते हैं। वो एनर्जी कौन सी? वो एनर्जी टेन पॉइंट टू सारी किसके पास जा रही है? इलेक्ट्रॉन वाली एनर्जी है वो। काहे? क्योंकि इलेक्ट्रॉन का मास बहुत कम है as compare to, as compare to इस एटम के मास से। तो सारी एनर्जी लेके इलेक्ट्रॉन निकल गई। अरे बात समझ आ रही है? इलेक्ट्रॉन से निकलने वाला जो फोटॉन है वो कह रहा है कि मैं सारी एनर्जी मैं लेके जा रहा हूं, मैं इसको जो एनर्जी दूंगा वो ना के बराबर होगी। मतलब मैं कह सकता हूं कि सारी एनर्जी किसके पास है? सारी एनर्जी इस फोटॉन के पास है। अगर ये फोटॉन निकला है, एनर्जी के फॉर्म में निकला है, तो ऑब्वियस सी बात है इसने कुछ इसको रिकॉइल किया होगा ना, तभी तो मोमेंटम कंजर्व होगा, क्योंकि इस निकलने वाले फोटॉन का मोमेंटम भी कितना है सर? इस निकलने वाले फोटॉन का मोमेंटम एच बाई लैम्डा है। अरे समझ आ रहा है क्या? निकलने वाला जो फोटॉन है इसका मोमेंटम कितना है सर? इस फोटॉन का मोमेंटम एच बाई लैम्डा है। इस निकलने वाले फोटॉन का मोमेंटम अगर एच बाई लैम्डा है तो वही मोमेंटम इसको भी तो ट्रांसफर हो रहा है। अगर वही मोमेंटम इसको ट्रांसफर हो रहा है तो जो एनर्जी ये लेके जा रहा है, ये एनर्जी केवल फोटॉन की एनर्जी नहीं है, ये फोटॉन और इस एटम दोनों की एनर्जी है। बट प्रॉब्लम यही है कि फोटॉन की एनर्जी, फोटॉन का मास बहुत कम है। अरे बात समझ आ रही है? तो इस वजह से हम कहते हैं कि सारी एनर्जी फोटॉन की है, इसको एनर्जी मिली ही नहीं। समझ रहे हो? अरे समझ रहे हो? तो यहां से क्या मिल जाएगा? MV equals to H C by lambda, इसको हम लिख सकते हैं एनर्जी ऑफ फोटॉन। तो एमवी इक्वल्स टू कितना हो जाएगा सर? ये हमारे पास EP by M into EP by ईपी बाई सी हो जाएगा। तो वी की वैल्यू कितना हो जाएगा, energy of photon divided by MC, ये अपने पास वी हो जाएगा। This is known as recoil speed, this is known as recoil speed. अरे बोलो समझ आया क्या, अरे बोलो समझ आया क्या? अगर समझ आया तो कमेंट बॉक्स में जरूर लिख देना भारत माता की जय। यूट्यूब नमन कह रहे हैं हम करूँ सर अब, हाँ चलो अभी टाइम आएगा तुम्हारा, अभी टाइम आएगा तुम्हारे पास तुम्हारा करने का, ठीक है सर, ओके ओके, चलो भाई, चलो आ जाओ आ जाओ आ जाओ भाई, आ जाओ आ जाओ। चलो बच्चों देखो ये हो गया रिकॉइल स्पीड। अब रिकॉइल स्पीड पर अपने पास एक क्वेश्चन है, ये समझो ये क्या कह रहा है, the recoil speed of hydrogen atom after it emits a photon going from n equals to 5 to n equals to 1 state. अगर पांचवें से पहले स्टेट में कोई इलेक्ट्रॉन आ रहा है, अगर कोई इलेक्ट्रॉन डी एक्साइट होकर पांचवें से पहले में आ रहा है, तो बताओ उस हाइड्रोजन एटम को कितनी रिकॉइल स्पीड मिलेगी। फटाक से आंसर कर दो जरा इसका, तो फटाक से आंसर कर दो। तो सर आप, आप किस बुक को रेफर करते हो? मैं बहुत सारी बुक्स को रेफर करता हूं यार, जोशुआ स्टैनली, मैं बहुत सारी बुक्स को पढ़ता हूं यार। मेरे पास है पढ़ने के लिए एसपी नीलम है, सिंगेज है, हेलिडन रेसनिक है, और आईरोडोव के क्वेश्चंस कभी कभार प्रैक्टिस कर लेता हूं थोड़े बहुत, एक दो इंटरनेशनल ओलंपियाड्स की बुक्स हैं, यही सब पढ़ता रहता हूं इधर उधर करके, ठीक है। हाँ, उसके चक्कर में तुम मत पढ़ो, उससे तुम्हें कोई फायदा नहीं होने वाला। इसका आंसर करो, इसका आंसर करो, देखो कितने लोग पेन चला रहे हैं, देखो कितने लोग कमेंट बॉक्स भर रहे हैं इस क्वेश्चन का आंसर करके। एकदम फॉर्मूला बेस्ड आंसर है। वेलोसिटी इक्वल्स टू कितना सर, ई बाई एमसी। अब सारा गेम क्या निकालने का है, सारा गेम 5 से लेकर 1 में जाएगा तो एनर्जी निकालने का है, 5 से लेकर 1 में जाएगा तो एनर्जी निकालने का है। तो कैसे निकालोगे सर, 5 से लेकर, सर पांचवें में कितनी एनर्जी है सर, पांचवें में कितनी एनर्जी है सर, एनर्जी निकालनी है अपने को, पांचवें में एनर्जी कम है भैया, minus thirteen point six into Z square upon N square electron volt. Z square किसका, हाइड्रोजन की बात हो रही है, जेड की वैल्यू 1, एन की जगह 5 का स्क्वायर, फिर माइनस यहां प्लस हो जाएगा 13.6, ग्राउंड स्टेट में आ रहा है इंटू 1 का स्क्वायर। अब इसको सॉल्व कर लो, जो आ जाएगा वो एनर्जी का फोटोन बाहर निकलेगा, वही तुम्हारे पास ई हो जाएगा। कितना आंसर आएगा, कितना आंसर आएगा? अभी हम किसको फॉलो करें बुक को, कुछ नहीं, अभी आप कंटेंट फॉलो करिए। अगर आपको थोड़ा बहुत ऐसे प्रैक्टिस करना है तो कोई एक आध मॉड्यूल ले लीजिए, वरना इस समय किसी बुक को फॉलो करने की जरूरत नहीं है। अगर आप 12वीं क्लास में हैं या अगर आप ड्रॉपर स्टेट में हैं, आपको किसी किताब में घुसने की जरूरत नहीं है। मास्टर ईमानदारी से पढ़ा रहा है, मास्टर की नोट्स देखो, मास्टर ने बहुत सारी किताबें पढ़ी हुई हैं, बात समझ रहे हो। अभी तुमको, अभी तुमको बस केवल ईमानदारी से क्वेश्चंस लगाने की जरूरत है अगर तुम jee mains में क्वालिफाई करना चाहते हो तो, बस, और कुछ करने की जरूरत नहीं, कुछ एक्स्ट्रा लगाने की जरूरत नहीं है, मत करो कुछ एक्स्ट्रा, बस केवल, बस केवल पीवाईक्यूज लगाओ, कंटेंट प्रैक्टिस करो और पीवाईक्यूज लगाओ, बस इतने पर अपने आप को बांध के रख दो, ठीक है। चलो आ जाओ, इसका आंसर बताओ, इसका आंसर बताओ। 2.19 मीटर पर सेकंड आ रहा है, 2.19 मीटर पर सेकंड आ रहा है, जल्दी बोलो। अरे कनिष्क आंसर भी निकाल बेटा, ठीक है sir, thank you, you most welcome. Full energy है सर अभी तो, हाँ रहनी भी चाहिए भाई, रहनी भी चाहिए, रहनी भी चाहिए फुल एनर्जी। जल्दी इसका आंसर बताओ, क्या आंसर होगा, क्या आंसर होगा? सब लोग वी कह रहे हैं, चलो मैं देखूं क्या, मैं देखूं क्या सर, पचास में पच्चीस हो जाएगा, यहां से अपन 13.6 को कॉमन कर लें, 25 में से एक जाएगा तो चौबीस बट्टे पच्चीस हो जाएगा। अच्छा सर we equals to निकालना है, एनर्जी कितना हो गया सर 13.6, ठीक है, into twenty four by twenty five, electron volt है, जूल में कन्वर्ट करना पड़ेगा, one point six into ten to the power minus nineteen divided by mass कितना है sir, mass of electron sir 9.1 into ten to the power minus thirty one, speed of light कितना 3 into ten to the power eight metre per second. Solve करिए जो आ जाए वो आंसर, सॉल्व करिए जो आ जाए वो आंसर। चलो भाई, चलो भाई, बहुत बढ़िया, वेरी गुड, वेरी गुड भैया, वेरी गुड भैया, वेरी गुड भैया, वेरी गुड भैया। अब देखो एक और पोर्शन, ये बहुत दमदार पोर्शन, ये बहुत दमदार पोर्शन है, बहुत अच्छे से पढ़ना, बहुत अच्छे से सीखना इस हिस्से को, तभी जाकर इसका आंसर कर पाओगे, वरना भाई साहब इसके आंसर में अटक जाओगे। ये गारंटी लिखवा लो मेरे से, ये गारंटी लिखवा लो मेरे से, अगर तुम इसका आंसर करना चाहते हो, अगर तुम इसको ढंग से सीखना चाहते हो, तो भाई साहब अपना दिमाग, अपना मन, अपना बुद्धि सब एकदम एक्टिव एक्टिव स्टेट में ले आ लो, तभी कर पाओगे, वरना इस हिस्से को नहीं सीख पाओगे, ये बात जान लेना। ठीक है भैया, हाँ चलो सर, चलो सर, देखिए अभी कितना कंटेंट बाकी है, अभी तो कम से कम, कम से कम गिरी परी हालत में भी चलेगा तो अभी हमारा कंटेंट चलने वाला है दो घंटे से प्लस, दो घंटा प्लस चलेगा अभी। हाँ चलो भाई देखो क्या है भैया, क्या है भैया कि इसमें देखो अगर कहता है कि effect of nuclear motion on the energy of atom, effect of nuclear motion on the energy of the atom, केवल एनर्जी की बात नहीं कर रहे हैं हम लोग, दो बातें कर रहे हैं हम लोग, एनर्जी और रेडियस दोनों की बातें करेंगे, एनर्जी की भी बात करेंगे और एनर्जी और रेडियस दोनों की बातें करेंगे, एनर्जी रेडियस और स्पीड तीन बातें करेंगे, एनर्जी की बात करेंगे, रेडियस की बात करेंगे और स्पीड की बात करेंगे। समझो इसमें कॉन्सेप्ट क्या है, कॉन्सेप्ट क्या है, कॉन्सेप्ट ये है कि जब हम बात करते थे न्यूक्लियस की और न्यूक्लियस के चारों तरफ गोल गोल घूमने वाले इलेक्ट्रॉन की, तो यहां पर क्या होता था कि जो मास ऑफ इलेक्ट्रॉन होता था ना वो बहुत छोटा होता था मास ऑफ न्यूक्लियस से। मास ऑफ इलेक्ट्रॉन जो होता था वो बहुत छोटा होता था मास ऑफ न्यूक्लियस से। ठीक है भैया, मास ऑफ न्यूक्लियस से बहुत छोटा होता था मास ऑफ इलेक्ट्रॉन। तो हम ये कहते थे, हम ये कहते थे कि इन दोनों का जो सेंटर ऑफ मास है ना, इन दोनों का जो सेंटर ऑफ मास है ना वो कहीं न्यूक्लियस पर ही है। इन दोनों का जो सेंटर ऑफ मास है वो कहीं न्यूक्लियस पे है। अरे बात समझ आ रही? तो इलेक्ट्रॉन गोल गोल घूमता हुआ नजर आ रहा है और न्यूक्लियस जो है वो रेस्ट में नजर आता है। समझो जैसे हमारा, हम यहां से देखते हैं तो हम कहते हैं कि हमारा सन जो है वो स्टैटिक स्टेट में है। अब तो हमारी फिजिक्स एडवांस हो गई है, अब तो हम बहुत कुछ जान चुके हैं।
सर जोशुआ स्टैनले सर मुझे सेकंड अटेम्प्ट में फोकस करना है या फर्स्ट अटेम्प्ट? सर मुझे सेकंड अटेम्प्ट में फोकस करना है या फर्स्ट अटेम्प्ट? अरे बेटा फर्स्ट अटेम्प्ट पे ध्यान दे यार, कहां सेकंड अटेम्प्ट तक अपनी जर्नी खींच के लेके जा रहे हैं। पहले पहला अटेम्प्ट तो बेहतर देना है यार, थोड़ा कॉन्फिडेंस अच्छा आएगा, फिर सेकंड अटेम्प्ट का देखा जाएगा क्या होगा। अभी जो है उसको अच्छे से करे यार। सर संजीवनी बैच में कब क्लास स्टार्ट करेंगे? अंकुर पांडे जल्दी स्टार्ट करेंगे बेटा, जल्दी स्टार्ट करेंगे। तुम्हारे एग्जाम्स के पहले संजीवनी भी खत्म कर देंगे, चिंता वाली बात नहीं है, ठीक है, अगर तुम इलेवेंथ क्लास में हो तो। चल देख बेटा, अब मैं तुझे बात मुद्दे वाली ये समझा रहा हूं कि जैसे हम धरती मैया है, ठीक है, धरती मैया पे हम लोग हैं और ऊपर सन है। सन का मास अर्थ के कंपैरिजन में बहुत ज्यादा है। It is like sun is like nucleus and earth is like electron. तो इससे क्या होता है कि हमको ऐसा लगता है हमारा सन और न्यूक्लियस, हमारा सन और अर्थ का जो सेंटर ऑफ मास है वो कहीं सन के बहुत पास है, तो हमको ऐसा लगता है यार सन के ऊपर ही है, तो हमको ऐसा लगता है कि धरती मैया गोल गोल घूम रही है और सन वहीं रुका हुआ है। लेकिन समझो अगर तुम, अगर तुम एक सोलर सिस्टम को दूसरे सोलर सिस्टम से कंपेयर करोगे तो सब कुछ गोल घूम रहा है। बात समझ आ रही है? सन भी किसी का चक्कर काट रहा है, एक गैलेक्सी दूसरे गैलेक्सी का चक्कर काटती है, एक कॉस्मोस दूसरे कॉस्मोस का चक्कर काटता है, और ऐसा माना जाता है कि एक यूनिवर्स दूसरे यूनिवर्स का चक्कर काटता है। सब कुछ गोल घूम रहा है, तभी अपने आप को स्टेबलाइज किया हुआ है, वरना अपने आप को स्टेबल नहीं कर पाएगा। अरे बोलो समझ आ रहा है क्या? हाँ, last topic of atom, last topic of atom, इसके बाद न्यूक्लियाई शुरू हो जाएगा, इसके बाद न्यूक्लियाई शुरू हो जाएगा बेटा जी। चलो आ जाओ, ध्यान से, ढंग लगा के, एकदम ईमानदारी, एकदम मेहनत के साथ पढ़ाई करेंगे। चलो भैया देखो, ये तुम्हारे पास mass of electron that is far far less than mass of nucleus. अगर इलेक्ट्रॉन का मास न्यूक्लियस से बहुत कम है तो न्यूक्लियस पर ही सेंटर ऑफ मास लाई कर जाता है। तो जब आप रेडियस लिखते हो तो आप रेडियस क्या लिखते हो सर? 0.529, 0.529 N square by N square by Z लिख देते हो। अरे लिख देते हो। अच्छा एक बात यहां याद रखना कि आर जो होता है ना वो रेडी, वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल किसके होता है? वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है वन बाई एम के। या तुम कह लो radius is inversely proportional to mass. अच्छा ठीक है भैया, चलो बहुत बढ़िया, radius is inversely proportional to, radius is inversely proportional to mass. अब समझो मैं कहूं, मैं कहूं कि एक पॉजिट्रॉन है जिसके ऊपर चार्ज कितना है, प्लस ई। एक पॉजिट्रॉन है या एक प्रोटॉन है जिसके ऊपर चार्ज कितना है सर, प्लस ई। ये क्या करता है, एक म्यूऑन पार्टिकल को, म्यूऑन कैसा पार्टिकल है, एक नेगेटिव पार्टिकल है, माइनस, माइनस, इसके ऊपर चार्ज कितना है सर, माइनस ई। ये कैसा पार्टिकल है सर, एक म्यूऑन पार्टिकल है, ठीक है। इसका मास कितना है sir, mass of muon particle को mass of M of mu लिख लिया, ठीक है। इसका मास जो है और प्रोटॉन का मास जो है ये एक दूसरे के कंपैरिजन में है। अगर एक दूसरे के कंपैरिजन में है तो क्या होगा सर, सेंटर ऑफ मास कहीं इधर लाई करेगा। अरे क्लियर है, जब सेंटर ऑफ मास कहीं इधर लाई करेगा तो क्या होगा, ये इस सेंटर ऑफ मास के अबाउट गोल गोल घूमेगा और ये इस सेंटर ऑफ मास के अबाउट गोल गोल घूमेगा। ऐसे दोनों गोल गोल घूमेंगे। अगर ऐसे दोनों गोल, दोनों गोल गोल घूमेंगे तो इफेक्टिव रेडियस क्या होगा? तो जब इफेक्टिव रेडियस की बात आती है, जब हमारे पास इफेक्टिव रेडियस की बात आती है तो हम इफेक्टिव रेडियस में क्या कर देते हैं भैया, जब हमारे पास इफेक्टिव रेडियस की बात आती है तो इफेक्टिव रेडियस में हम कुछ करते नहीं है, बस याद रखिएगा इस इफेक्टिव रेडियस में जो आपके पास इस सिचुएशन का जो इफेक्टिव रेडियस होता है 0.529 एन स्क्वायर बाई जेड, इसमें आप म्यू बाई एम से मल्टीप्लाई कर देते हो। म्यू क्या है सर? म्यू एक रिड्यूस्ड मास है। म्यू क्या है सर? म्यू एक रिड्यूस्ड मास है। रिड्यूस्ड मास क्या होता है सर? इसका मास एमपी, इसका मास एम, तो ये अपने पास MP into M divided by MP plus MP plus M U हो जाता है, ठीक है। ये हमारे पास मास ऑफ इलेक्ट्रॉन होता है, म्यू अपॉन एम ई, इसका वाला मास, ठीक है। इसमें म्यू अपॉन एम ई से मल्टीप्लाई कर देते हैं। सेम एज वेलोसिटी क्या होता है सर? वो मास पे डिपेंड नहीं करती है। वेलोसिटी जो है सर वो मास पर डिपेंड नहीं करती है, इंडिपेंडेंट ऑफ मास होती है। बस छोटे छोटे फॉर्मूले हैं, याद रखना है बस, केवल इंडिपेंडेंट ऑफ मास होती है। अगर इंडिपेंडेंट ऑफ मास है तो इसमें कोई फर्क नहीं पड़ेगा। तो वेलोसिटी क्या होगा सर, या स्पीड जिसको हम कह रहे हैं, स्पीड में कोई चेंज नहीं होगा। और काइनेटिक एनर्जी जो होता है, काइनेटिक एनर्जी जो होता है ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है। काइनेटिक एनर्जी या एनर्जी की बात कर ले तो एनर्जी जो होता है ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है किसके, मास के। और एनर्जी का फॉर्मूला क्या होता है सर? एनर्जी का formula minus thirteen point six Z square upon N square electron volt होता है। एनर्जी का formula minus thirteen point six Z square upon Z square upon Z square upon N square electron volt होता है, ठीक है। जेड स्क्वायर अपॉन इलेक्ट्रॉन, अरे ये गड़बड़ हो गया यार, इसमें याद रखना है, इसमें एम ई बाई म्यू कर देते हैं, एम ई बाई म्यू कर देते हैं, ये गड़बड़ हो गया, म्यू बाई एम ई नहीं, एम ई बाई म्यू कर देते हैं। काइनेटिक एनर्जी में क्या होता है? काइनेटिक एनर्जी, टोटल एनर्जी की जब हम बात करते हैं तो एनर्जी जो है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू मास के होता है। तो यहां पर ये तो अपने पास हो गया कब, देखो ये सिचुएशन हमारे पास कब हो जाती है, ये हमारे पास सिचुएशन होती है इलेक्ट्रॉन के लिए, ठीक है। अगर हम बात कर रहे हैं न्यूक्लियर मोशन की, अगर हम बात कर रहे हैं न्यूक्लियर मोशन की, तो भैया न्यूक्लियर मोशन में मेरी एनर्जी क्या हो जाएगी, minus thirteen point six Z square upon N square, और यहां पे कितना हो जाएगा, म्यू बाई एम, किसके बराबर हो जाता है सर, ये म्यू बाई एम ई से मल्टीप्लाई कर दिया जाता है। म्यू क्या होता है, mu is the reduced mass, ठीक है। अभी वो रिड्यूस्ड मास का पूरा कॉन्सेप्ट आपको दिख जाएगा इस सवाल में। ये सवाल देखो कह रहा है कि a muon is unstable elementary particle whose mass is 207 times 207 times mass of electron. Clear है? मास ऑफ म्यूऑन जो है वो किसके बराबर है सर, वो बराबर है 207 टाइम मास ऑफ इलेक्ट्रॉन के, whose charge is either plus E or minus E. A negative muon can be captured by a hydrogen nucleus to form a muonic atom. एक हाइड्रोजन न्यूक्लियस से कैप्चर करके एक म्यूऑनिक एटम बन सकता है। सुनो, सोचो, तुमसे क्या कह रहा है, the radius of the first Bohr's orbit of this atom and the ionization energy of the atom. दो चीजें पूछ रहा है, एक रेडियस पूछ रहा है और एक आयनाइजेशन एनर्जी पूछ रहा है। तो हम क्या कहेंगे, हम कहेंगे सर हमारे पास दो एटम्स हैं, दो एलिमेंट्स हैं, एक हमारे पास क्या है, एक हाइड्रोजन न्यूक्लियस है जिसमें क्या है सर, एक प्रोटॉन है जिसका मास हो गया एमपी, और एक आपके पास म्यूऑन है, एक आपके पास म्यूऑन है। अरे क्लियर है, म्यूऑन का जो मास हो गया वो कितना हो गया, 207 टाइम्स मास ऑफ इलेक्ट्रॉन।
207 times mass of electron. अब क्या करें मास्टर साहब? बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। थैंक यू फॉर इतना दिल एंड इतना आग, थैंक यू फॉर इतना दिल एंड इतना आग, धन्यवाद भाई साहब, मजा आ रहा है सर, मजा आ रहा है। ये लास्ट टॉपिक है, इसको सीख लो, उसके बाद नया चैप्टर स्टार्ट हो जाएगा हमारा न्यूक्लियाई। तो देखो क्या होता है यहाँ पे, ये अपने पास एमयू हो गया। मास ऑफ प्रोटॉन की बात करें ना तो ये 1842 टाइम्स मास ऑफ इलेक्ट्रॉन के होता है। शायद अगले वाले क्वेश्चन में डेटा है, शायद अगले वाले क्वेश्चन में ये डेटा है, नहीं लिखा हुआ है क्या? हाँ, 1837 times mass of proton is 1837 times that of electron. हाँ भैया, ये अपने पास हो जाता है one eight, one eight three seven times mass of electron के। अरे क्लियर, अरे क्लियर। अब ये दोनों गोल घूम रहे हैं, तुमसे पूछा है क्या? तुमसे पूछा रेडियस बताओ, तो रेडियस में तुमको करना क्या है? रेडियस में तुमको कुछ नहीं करना है, ये लिखना है सर अपने पास 0.529, 0.529 कौन से ऑर्बिट की बात कर रहा है? फर्स्ट ऑर्बिट की बात कर रहा है। देखो कहा जा रहा है muon captured by hydrogen nucleus to form a muonic atom, the radius of the first Bohr's orbit. Bohr के पहले ऑर्बिट का रेडियस क्या होगा? तो इसको हम क्या लिखते हैं sir? N square by Z. और यहां हम किससे मल्टीप्लाई कर देंगे सर? इसमें हम मल्टीप्लाई कर देंगे एम बाई म्यू से, एम ई बाई म्यू से। अरे clear. Mass of electron divided by mu, mu is the reduced mass, जो किसके बराबर है सर? जो m into mu, m mu into M P upon M mu plus M P के बराबर। अब जब तुम इसको निकालोगे तो क्या मिलेगा सर? 207 into 1837 divided by 207 plus 1837, और यहां पर क्या? मास ऑफ इलेक्ट्रॉन। यहां क्या हो जाएगा सर? Mass of electron. अब ये वाली वैल्यू उठा के यहां रख देनी है, म्यू की ये वाली वैल्यू उठा के यहां रख देनी है, मास ऑफ इलेक्ट्रॉन से मास ऑफ इलेक्ट्रॉन कट जाएगा और आपके पास से रेडियस निकल के आ जाएगा। अच्छा दूसरा क्या पूछ रहा है सर? Ionization energy. अरे भैया कितना एनर्जी दिया जाए कि ये फ्री इलेक्ट्रॉन बन जाए, कितना एनर्जी दिया जाए कि ये फ्री इलेक्ट्रॉन बन जाए, तो उसके लिए हम क्या करेंगे? एनर्जी का फॉर्मूला क्या होता है? बोल भैया, एनर्जी का फॉर्मूला होता है minus thirteen point six Z square upon N square electron volt, और इसमें हम क्या कर देते हैं? एम ई बाई म्यू। इसमें हम क्या कर देते हैं भैया? एम ई बाई म्यू। जहां ये म्यू निकाले हो, जो ये म्यू निकाले हो, इसी म्यू की वैल्यू उठा के यहां रख दो, बस खत्म बात। जब आयनाइजेशन पूछ रहा है तो ये एनर्जी प्लस हो जाएगा, जब आयनाइजेशन पूछ रहा है तो ये एनर्जी प्लस हो जाएगा। सिंपल है। अरे कर पाओगे क्या? कर पाओगे तो भाई कमेंट बॉक्स में बता दो। अरे कर पाओगे तो अभी तक बता दो भैया। हाँ गुरुजी देखो अभी तक हूं एंड रहूंगा एज प्रॉमिस्ड। ग्रेट जॉब यार, ग्रेट जॉब यार। मेरा नाम भी लिख लो, आशीष कुमार। बिल्कुल भैया बहुत बढ़िया, याद रहेगा तुम लोगों का नाम यार। Hats off to you guys. अरे समझ आ रहा है क्या? अरे समझ आ रहा है क्या? कुछ करना ही नहीं है। एक में एम बाई म्यू से मल्टीप्लाई कर देना है, एम ई बाई म्यू से, एक में म्यू ई बाई एम से।
एक में म्यू ई बाई एम से, एक में एम बाई म्यू से, ठीक है। जब रेडियस की बात करेंगे, रेडियस की बात करेंगे तो एम बाई म्यू कर देंगे, और जब हम बात करेंगे किसका, एनर्जी का, तो यहां पे यार यहां म्यू बाई एम करेंगे, गड़बड़ा जा रहा है। यहां पे क्या हो जाएगा, म्यू बाई एम हो जाएगा, म्यू बाई एम हो जाएगा। तो म्यू अपन निकालेंगे, ऊपर म्यू से मल्टीप्लाई कर देंगे और हमारे पास हमारा आंसर हो जाएगा। और जैसे इसी पर बेस्ड एक क्वेश्चन है, इसी पर बेस्ड एक क्वेश्चन है, क्या है भैया ये क्वेश्चन मैं आपको होमवर्क दे दे रहा हूं, इस क्वेश्चन को करना। 18 मार्च फर्स्ट शिफ्ट 2021 में पूछा गया था। The energy of this hydrogen atom will be, imagine that the electron in hydrogen atom is replaced by a muon mu. The mass of muon particle is 207 times that of electron and charge is equal to the charge of an electron. The ionization potential energy of hydrogen atom will be, ionization potential energy क्या हो जाएगा? जब आयनाइजेशन पोटेंशियल एनर्जी की बात करेंगे तो E equals to कितना sir, 13.6 Z square upon N square. Electron volt तो यहां क्या हो जाता है, यहां पर सर म्यू बाई एम हो जाता है। देखो भैया जैसे यहां पे हो रहा था एम बाई म्यू हो जाता है, नहीं म्यू बाई एम, ठीक है। रेडियस में कितना हो जाता है, रेडियस में एम बाई म्यू हो जाता है और एनर्जी में, एनर्जी में म्यू बाई एम हो जाता है, एनर्जी में म्यू बाई एम ई हो जाता है। अरे क्लियर है क्या? जरूर लिख लेना, जरूर लिख लेना। देखो पढ़ाते पढ़ाते बोलते बोलते मेरा कंफ्यूजन क्रिएट हो गया, ठीक है, बहुत देर से बोल रहा हूं, ठीक है ना, इसी वजह से ऐसा हो रहा है, तो थोड़ा तुम ध्यान दे लेना, तुम्हारे साथ ऐसा गड़बड़ ना हो। रेडियस में क्या होगा, एम ई बाई म्यू होगा, रेडियस में एम ई बाई म्यू होगा, inversely proportional to mass of electron के होता है, तो मास ऑफ इलेक्ट्रॉन को ऊपर और रिड्यूस्ड मास को नीचे। अरे क्लियर है, मास ऑफ इलेक्ट्रॉन को ऊपर रिड्यूस्ड मास को नीचे, energy directly proportional to mass के होता है, तो रिड्यूस्ड मास ऊपर और इलेक्ट्रॉन का मास नीचे। अरे क्लियर है क्या? पहली बार पढ़ रहा हूं, फॉर्मूला याद नहीं है, फॉर्मूला याद करने की जरूरत नहीं है, हम कह रहे हैं कि इतना फॉर्मूला याद रहना चाहिए बस। अगर ये याद है तो इसको केवल मल्टीप्लाई करना है। म्यू क्या है सर, म्यू रिड्यूस्ड मास है, और ये किसके बराबर होता है, M one M two upon M one plus M two के, M one M two upon M one plus M two के। अब ये सवाल है, अब ये सवाल है, इसमें क्या खास बात है? खाली खास बात म्यू निकालने में है, खाली खास बात म्यू निकालने में है, तो म्यू इक्वल्स टू कितना हो जाएगा sir, 107 into 1837 into M E divided by 107, 107 plus 1837, M E से एम ई काट दिया नीचे वाले को, यहां से म्यू आ जाएगा। अब गणित लगानी पड़ेगी, पेन चलाना पड़ेगा, तभी आंसर आएगा। ये आपके पास इलेक्ट्रॉन वोल्ट हो जाएगा। बोलो कर लोगे क्या? अब जी thank you Brahma sir, कल मेरा मॉडर्न पर पेपर है, thank you so much sir. अरे your most welcome, अरे your most welcome भैया, बहुत बढ़िया, बहुत बड़ा स्वागत है आपका। मन लगा के पढ़ते रहिए, ध्यान से पढ़ते रहिए, अभी तो कहानी शुरू हुई है, अभी और कहानी में बहुत कुछ बाकी है, ठीक है भैया। अभी छह घंटा उनतीस मिनट हुआ है, टू जीरो सेवन, हाँ two zero seven, two zero seven, two zero seven, बहुत बढ़िया बच्चों, टू जीरो सेवन, वेरी गुड। चलो भाई यहां हमारा खत्म होता है, यहां हमारा खत्म होता है पूरा एटम्स। अब उसके बाद हम आगे चलते हैं अपने अगले हिस्से की तरफ, और इस हिस्से का नाम है भैया न्यूक्लियाई।
अगर jee mains 2024 के पर्सपेक्टिव से देखा जाए तो इस न्यूक्लियाई का आधा हिस्सा हट चुका है, जिसका नाम है पूरा रेडियो एक्टिविटी। ना तो alpha decay, beta decay, gamma decay, K capture, half life, radioactive constant, अरे बात समझ आ रही है, radioactivity, activity of a radioactive substance, सब कुछ हट चुका है, सब कुछ हट चुका है, कुछ है नहीं है न्यूक्लियाई में, कुछ सिलेबस में ही नहीं है। अगर न्यूक्लियाई की बात करें तो हार्ड एंड फास्ट हमको न्यूक्लियाई पढ़ने में एक घंटा लगेगा। यहां से छह बज के उनतीस मिनट से लेकर छह बज के मतलब छह घंटा उनतीस मिनट से लेकर सात घंटा उनतीस मिनट तक जाते जाते हम पूरा न्यूक्लियाई कवर कर लेंगे, हो सकता है और जल्दी कवर कर लें, ठीक है। अच्छा, कनिष्क कह रहे हैं सर मेरा नाम ऐड कर लीजिए सर, लास्ट तक टिकूंगा मैं। चलो भाई, चलो तो भैया सुनो मेरी बात ध्यान से सुनो। न्यूक्लियाई हम स्टार्ट करने जा रहे हैं, बट न्यूक्लियाई स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता दूं कुछ बातें हो जाएं। सेमीकंडक्टर पूरा होगा सर? हाँ बेटा एकदम पूरा होगा, कुछ छोड़ के नहीं जाऊंगा। लॉजिक गेट्स तक सारे सवाल करा के जाऊंगा, खूब सारे क्वेश्चन है स्लाइड में, सारे क्वेश्चन करा के समझा के बता के तभी इस प्लेटफॉर्म से हटूंगा, चाहे उसके लिए भले ही सुबह हो जाए, कोई दिक्कत वाली बात नहीं, अपन पढ़ लेंगे पढ़ा लेंगे, ठीक है। चलो भैया चश्मे को रखते हैं किनारे और फिर शुरू करते हैं थोड़ा और तांडव, और थोड़ा हुडी भी निकाल देते हैं, बहुत गर्मी लग रही है यार, क्योंकि एसी बंद हो गई है, मुझे लग रहा है ऐसा किसी कारणवश हो गया होगा। हाँ बच्चों चलो बहुत अच्छा, तुम लोगों को ब्रेक व्रेक तो नहीं चाहिए भाई? जमाने भर में मिलते हैं आशिक कई, मगर वतन से खूबसूरत कोई सनम नहीं। नोटों में भी लिपट कर सोने में सिमट कर मरे हैं कई, मगर तिरंगे से खूबसूरत कोई कफन नहीं। अरे क्या बात है, अरे क्या बात है मोहित गुप्ता, क्या बात है यार, तुमने तो मुझे मजबूर कर दिया कि मैं दोबारा से बोलूं भारत माता की जय। क्या बात है यार, देश प्रेम भरना है जीवन में, देश प्रेम भरना है। आप हम हैं, आप तो आप हैं तो हम हैं, बाकी सब पानी कम। अरे क्या बात है यार, तुम लोग तो बहुत दमदार हो भाई। चलो यार मजा आ जाता है तुम लोगों के साथ काम करके। अरे सर चश्मे में हैंडसम लग रहे थे आप, अच्छा भाई अभी लगा लेते हैं भाई। चलो देखो इसको पहले सेट कर लिया जाए। यस सर, इनको कर दिया, इनको भी कर देते हैं। चलो बच्चों देखो इधर ऐसे लगा देते हैं इसको। हाँ बच्चों आवाज आ रही है क्लियर, क्रिस्टल क्लियर, मैं सुनाई दे रहा हूं, दिखाई दे रहा हूं, कोई दिक्कत कोई समस्या वाली बात नहीं है। यस सर, चलो सर चश्मा लगा लेते हैं। यस सर अब स्मार्ट लग रहा है मास्टर है। चलो भाई आ जाओ। हाँ मुझे पता है अभिजीत वाघमरे तू तेजस्वी है, मुझे पता है, मुझे पता है, मुझे पता है, ठीक है।
चलो भाई, चलो भाई, चलो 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 शुरू करते हैं न्यूक्लियाई की कहानी। जब हम न्यूक्लियाई की बात करते हैं बेटा, जब हम किसकी बात करते हैं, जब हम न्यूक्लियाई की बात करते हैं तो सबसे पहला चैलेंज आता है हमारे पास, न्यूक्लियर फिजिक्स को समझना है तो आपको एटम को समझना है। आप एटम के बारे में बहुत कुछ पढ़ के आए हैं। देखिए जब हम एटम की बात करते हैं तो हम एटम को प्रेजेंट करते हैं एक्स जेड ए से। किससे प्रेजेंट करते हैं भैया? एक्स जेड ए से। सर जेड को क्या कहते हैं? सर जेड को कहते हैं अपन, जेड को कहते हैं सर एटॉमिक नंबर। क्या कहते हैं सर जेड को? जेड को कहते हैं sir atomic number. Sir A को क्या कहते हैं सर? ए को कहते हैं एटॉमिक मास। अच्छा सर, जेड को कहते हैं एटॉमिक नंबर, ए को कहते हैं एटॉमिक मास, और एटॉमिक नंबर जो होता है ये क्या प्रेजेंट करता है? ये प्रेजेंट करता है नंबर ऑफ प्रोटॉन्स। क्या प्रेजेंट करता है? ये प्रेजेंट करता है नंबर ऑफ प्रोटॉन्स। ए क्या प्रेजेंट करता है सर? ए प्रेजेंट करता है number of neutrons, number of neutrons plus number of protons. अच्छा, जैसे ही हम ये बात देखते हैं ना बच्चा, तुरंत हमारे दिमाग में एक ख्याल आता है कि भैया ये है नंबर और लिख रहे हो तुम मास, गिनती कैसे, ये गिनती कैसे नंबर, मतलब गिनती कैसे मास हो सकती है? हाँ ये तो इजी चैप्टर है, बहुत इजी चैप्टर है यार, भन्न से खत्म हो जाएगा, चिंता वाली कोई बात ही नहीं है, फटाक से खत्म हो जाएगा, कुछ है ही नहीं इस चैप्टर में। आकाश सोनी सर मैं आपको याद हूं क्रैश कोर्स वाले? हाँ हाँ बिल्कुल याद हो भैया, बिल्कुल याद हो यार, अपनी बात भी तो हुई थी एक बार। हाँ चलो आ जाओ, आ जाओ भाई, आ जाओ, आ जाओ। देखो एटॉमिक मास क्या है? Number of neutrons plus number of, number of neutrons plus number of protons. तो सवाल पैदा होता है कि ये मास कैसे कोई काउंटिंग हो सकता है। इसको प्रेजेंट करने के लिए जब हम यूनिट की बात करते हैं, जब हम इसके यूनिट की बात करते हैं, जब इसको मेजर किया जाता है तो इसको मेजर करते हैं एटॉमिक मास यूनिट में। किसमें मेजर करते हैं? एटॉमिक मास यूनिट में। तो सर अगर ये मास है तो इसका केजी के साथ कुछ ना कुछ रिलेशन होगा। हाँ बिल्कुल होता है सर। क्या रिलेशन होता है इसका केजी के साथ? वन एएमयू क्या होता है समझो। अगर हम वन एएमयू की बात करें तो हम सब जानते हैं क्या होता है, ये होता है mass of carbon 12 atom divided by 12, ऐसे डिफाइन किया गया। कार्बन 12 को रखा गया क्योंकि कार्बन 12 उस समय जितने भी एलिमेंट्स ढूंढे गए थे, जब हम एएमयू को डिफाइन कर रहे थे तो उसमें बहुत ज्यादा स्टेबल कार्बन 12 था, और कार्बन 12 को हमने रेफरेंस पे रखा और उसको रेफरेंस पे रख के 1 एएमयू डिफाइन किया, तो इसमें 6 प्रोटॉन होते हैं और 6 न्यूट्रॉन होते हैं, डिवाइडेड बाई 12। अच्छा सर 1 एएमयू, अरे क्लियर है। मास ऑफ प्रोटॉन और मास ऑफ न्यूट्रॉन जो होते हैं अप्रोक्सीमेटली बराबर होते हैं। मास ऑफ प्रोटॉन और मास ऑफ न्यूट्रॉन अप्रोक्सीमेटली बराबर होते हैं, तो 12 एमपी डिवाइडेड बाई 12 लिख दिया जाता है। तो 1 एएमयू जो है वो किसके बराबर हो जाता है sir? 1 AMU mass of proton के बराबर हो जाता है। मास ऑफ प्रोटॉन कितना होता है सर? 1.67 into ten to the power minus twenty seven K G हो जाता है। अब हम एक कह रहे, अब हम कह रहे हैं कि एक एटम है जिसमें, अब हम कह रहे हैं कि एक एटम है जिसमें 4 प्रोटॉन्स है और 4 न्यूट्रॉन्स है। मान लो हम कह रहे हैं कि एक एटम है जिसमें 4 प्रोटॉन है और 4 न्यूट्रॉन है और उसके मास की बात करी जा रही है, तो हम उसका मास 8 एएमयू लिख देंगे। मतलब उसमें 4 प्रोटॉन है और 4 न्यूट्रॉन है, 8 एएमयू। 8 एएमयू में हमने क्या कर दिया, अगर 1.67 into ten to the power twenty seven KG से मल्टीप्लाई कर दिया तो भैया हमारे पास क्या मिल जाएगा, वो पूरा मास किलोग्राम के अंदर मिल जाएगा।
सिंस किलोग्राम एक बहुत बड़ा मास है यूनिट मेजरमेंट का, ले तो हमको जब बहुत छोटा मास मेजर करना है तो हम उसको एक और छोटी यूनिट बना लिए और उसका नाम क्या रख दिए, उसका नाम रख दिए वन एएमयू। अच्छा ठीक है भैया। अच्छा अब एक और बात सुने होंगे, एक और बात सुने होंगे, अगर हम तुमसे कहें एक मोल मास का, mass of, mass of one mole of substance, mass of one mole of substance, अरे नाम सुने हो क्या, mass of one mole of substance. अगर कोई सब्सटेंस है उसका एक मोल का, एक मोल का मास लिखना है, जैसे मान लीजिए आपके पास एक एलिमेंट है एक्स जेड ए, इसके एक मोल का मास लिखना है तो कैसे लिखोगे, एक मोल का मास लिखना है तो कैसे लिखोगे सर, एक एटम का मास कितना है सर, एक एटम का मास ए एम यू है, मतलब अगर किलोग्राम में लिखें ए एम यू है, अगर किलोग्राम में लिखे तो 1.67 point six seven into ten to the power minus twenty seven कीजिए। और कितने एटम है सर, एटम है six point zero two three into ten to the power twenty three atoms है। कितने एटम्स है, six point zero two three into ten to the power twenty three atoms है। एक एटम का मास इतना है तो इतने एटम्स का मास ये हो जाएगा, तो वन मोल जब आप इसको सॉल्व करेंगे तो जानते हैं क्या मिलेगा, 1.67 को 6.023 करते हैं तो ये लगभग 10 के बराबर मिल जाता है। तो भैया ये हमारे पास A into ten to the power minus three K G मिल जाता है। अरे 27 और 4 कितना हो जाता है, 27 में से 24 जाएगा तो माइनस तीन बचेगा, मतलब हम इसको लिख लेते हैं ए ग्राम। अरे जानते हो क्या, वन मोल एटम का जो मास होता है वो एक ग्राम होता है और एक एटम का मास ए एम यू होता है। अरे क्लियर है क्या, कितने लोगों को ये बात क्लियर है, समझ लो, अगर क्लियर है तो कमेंट बॉक्स में बताएंगे भैया हाँ ये सब तो आता है सर। सर ये पूरा लेक्चर देख लूंगा तो मोर देन एनफ है ना बेटा? हाँ बिल्कुल मोर देन एनफ है यार, तू पढ़ तो ले पहले, पूरा आखिरी तक टिक के पढ़ तो ले, that is more than enough भाई, मोर देन एनफ यार, समझ रहे हो, बहुत ज्यादा है ये, बहुत ज्यादा है, सफिशिएंट से भी ऊपर है, ठीक है, चिंता मत करो। वन मोल इक्वल्स टू कितना हो जाता है sir, one mole equals to a gram हो जाता है। इतनी बातें हमको समझ आती हैं। अच्छा उसके बाद और हम बात करते हैं, और हम बात करते हैं एटम की। तो जब हम एटम की बात करते हैं तो हम एक्स जेड ए जब लिखते हैं तो हमको ये क्लियर है कि जेड किसकी रेफरेंस देता है सर, जेड प्रोटॉन का देता है, और ए जो है सर ये मास है, एटॉमिक मास है। और एटॉमिक मास में जब आप लिख रहे हो, एटॉमिक मास जब आप लिख रहे हो तो आपको क्या समझ आ रहा है sir, mass of proton plus mass of neutrons. अरे clear, mass of proton plus mass of neutrons total, या इसको ऐसे लिखा जाता है सर, ये अपने पास क्या है sir, number of protons plus number of neutrons. अरे क्लियर है, number of protons plus number of neutrons. जब आप ऐसा लिख रहे हो तो आप सोच रहे हो कि आपने इलेक्ट्रॉन की तो गिनती ही नहीं करी। क्यों नहीं करी इलेक्ट्रॉन की गिनती, क्यों नहीं करी इलेक्ट्रॉन की गिनती, बताओगे क्या?
जेपी पुनिया कह रहे हैं सर आप गॉड फादर हो, इतनी देर रात, इतनी देर रट्टा मार रहा, आज ही रीजन पता चला। अच्छा भाई, अच्छा भाई, अच्छा भाई, चल कोई बात नहीं, चल पता तो चला, बहुत कुछ सीखने को तो मिलेगा, चल बहुत बढ़िया, इतने दिन रट्टा मारा आज ही रीजन पता चला, चल कोई बात नहीं, ठीक है भाई, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, अरे बहुत कुछ सीखने को मिलेगा, चल भाई बहुत कुछ सिखाएंगे, बस तू जगह रहे, मन लगा के पढ़ते रहे। देख भाई अब अपने पास क्या है कि एटॉमिक मास की बात करी जाए तो number of protons plus number of neutrons की कहानी है भैया। अच्छा सर, अच्छा sir, number of protons plus number of neutrons है, इलेक्ट्रॉन को काहे कंसीडर नहीं कर रहे हो? अगर न्यूक्लियस है तो न्यूक्लियस के चारों तरफ इलेक्ट्रॉन्स भी तो गोल गोल घूम रहे हैं अलग अलग ऑर्बिट में। अगर न्यूक्लियस के चारों तरफ इलेक्ट्रॉन्स भी अलग अलग ऑर्बिट में गोल गोल घूम रहे हैं, आप इनको कंसीडर नहीं कर रहे हो, तो ना कंसीडर करने के पीछे कारण क्या है? कारण यह है कि मास ऑफ इलेक्ट्रॉन जो होता है वो बहुत कम होता है मास ऑफ प्रोटॉन से। और अगर आप एटॉमिक स्ट्रक्चर याद करो, अगर आप एटॉमिक स्ट्रक्चर याद करो तो एटॉमिक स्ट्रक्चर में क्या पढ़ाए, क्या बताए, क्या सिखाए थे भैया? रदरफोर्ड ने कहा था कि न्यूक्लियस का जो मास होता है, हाँ दे दो, ये तो खा लूंगा फटाक से खा लूंगा ना, तो खाने में टाइम लग रहा है। अगर आपको ये फ्रूट चाट खाना है तो लेते। हाँ भाई, भाई बताओ, अगर मैं कहूं, अगर मैं कहूं, अगर मैं कहूं कहां था मैं, हाँ, mass of electron is far far less than mass of proton. तो जब मैं एटम बता रहा था, रदरफोर्ड का एक्सपेरिमेंट बता रहा था, तो मैंने कहा था कि भैया मैक्सिमम स्पेस एम्प्टी है, मतलब 99.9% मास जो है वो न्यूक्लियस के अंदर है। तो इसी वजह से हम इलेक्ट्रॉन के मास को इग्नोर कर देते हैं, लिखते ही नहीं एटम के मास में इलेक्ट्रॉन के मास, बट यहां पे काम आएगा, इतना मास बहुत बड़ा डिफरेंस क्रिएट करता है यहां पर। ठीक है भाई, ठीक है बच्चों, चलो आओ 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 आओ, चलो आ जाओ, आगे बढ़ते हैं। ये देखो यहां तक की कहानी क्लियर है मास्टर साहब। चलो तो हमको यह पता है कि इलेक्ट्रॉन के मास को क्यों नहीं रखा जाता है, इलेक्ट्रॉन के मास को क्यों नहीं रखा जाता है यह हमको पता है। सबको क्लियर है क्या इलेक्ट्रॉन के मास को क्यों नहीं रखते हैं? बोलो यस या नो में जवाब देना। हाँ भाई चलो देखो आ जाओ, बहुत बढ़िया, यहां तक कहानी अपने को, अपने को सब कुछ समझ आ रहा है। ठीक है, थोड़ा सा इधर उधर डिस्टर्बेंस हो रहा है, पानी वानी प्यास लग गया था, थोड़ा पानी मंगाए हैं। हाँ केला, केला, यास केला बहुत एनर्जी देता है ना, इंस्टेंटेनियस एनर्जी देता है, इसी वजह से अपन खा लेते हैं थोड़ा सा। चलो भाई चलो देखो यहां तक कहानी क्रिस्टल क्लियर है, इलेक्ट्रॉन के मास को नहीं लिखा जाता, ये हमारी बात क्रिस्टल क्लियर है। अच्छा जो अपना रदरफोर्ड था, जो अपना रदरफोर्ड था, रदरफोर्ड ने क्या कह दिया था? रदरफोर्ड की बात जब आई थी उसने कहा था nucleus is very dense, nucleus is very dense, nucleus is very dense. तो अब कहानी आती है कि साइज ऑफ न्यूक्लियस क्या होता है, ये जो न्यूक्लियस है इस न्यूक्लियस का साइज क्या होता है। तो जब इस न्यूक्लियस के साइज की बात करते हैं, साइज ऑफ न्यूक्लियस की बात करते हैं, देखो साइज ऑफ न्यूक्लियस की बात करते हैं जब हम, तो साइज ऑफ न्यूक्लियस को एक फॉर्मूले से डिफाइन किया गया। साइज ऑफ न्यूक्लियस क्या लिखा गया sir? R equals to R naught A की पावर वन बाई थ्री। कोई मुझे बताएगा कि ये are not क्या होता है सर? ये are not क्या होता है सर? ये रेडियस कांस्टेंट होता है। इस are not की वैल्यू बता सकते हो क्या होती है? देखिए कौन बता पाता है इस are not की वैल्यू? जल्दी बताओ इस are not की वैल्यू क्या होती है, जल्दी फटाक से बताओ are not की वैल्यू, जल्दी बताओ भाई, जल्दी बताओ, इंतजार कर रहा हूं मैं, फटाक से आंसर करो। Ten to the power minus, ten to the power minus fourteen की ten to the power minus fifteen, सोचो फटाक से आंसर करो। Are not की वैल्यू का फटाक से आंसर करो, क्या होता है सर? एक्सरे, एक्सरे नहीं है बेटा सिलेबस में, एक्सरे सिलेबस में नहीं है, एक्सरे सिलेबस में नहीं है, जेई मेंस के सिलेबस में एक्सरे नहीं है सर। 1.1 point one into ten to the power minus fifteen metre होता है। यही सबसे बड़ा कैलकुलेशन वाला पार्ट था जो किसने दिया था, जो रदरफोर्ड ने दिया था। अरे बोलो बात समझ आ रही है? रदरफोर्ड का ये कैलकुलेशन वाला हिस्सा सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट पार्ट था। तो R equals to R naught A की पावर वन बाई थ्री, मतलब अगर एटॉमिक साइज बढ़ेगा तो न्यूक्लियस का साइज बढ़ेगा। तो अब यहां से सवाल पैदा होता है कि न्यूक्लियस की डेंसिटी क्या होती है, what is density of nucleus. तो अगर डेंसिटी ऑफ न्यूक्लियस की बात करी जाए, डेंसिटी ऑफ न्यूक्लियस की बात करी जाए तो सर ये क्या होता है sir? Mass upon volume, mass upon volume. अच्छा सर मास कितना सर, मास कितना सर? एक केजी, एक केजी। तो एक ए एमयू में अगर केजी में कन्वर्ट करना है तो हम क्या करते हैं, 1.67 point six seven into ten to the power minus twenty seven से मल्टीप्लाई कर देते हैं, डिवाइडेड बाय वॉल्यूम कितना, four upon three pi R cube, और आर की जगह हम क्या लिख सकते हैं सर, are not ए की पावर, are not ए की पावर वन बाई थ्री का होल क्यूब। और जैसे इसको देखा ना तुरंत हमारे दिमाग में एक बात चमकी कि हमारे पास ये हो जाएगा three into A into one point six seven into ten to the power minus twenty seven divided by four pi into अपने पास are not clear है one point one into ten to the power, ten to the power minus fifteen का होल क्यूब इंटू ए। ए से ए कट गया, और जब हमने इस पूरे को सॉल्व किया ना तो हमको ये जो वैल्यू मिलती है ये approximately 1.06 into ten to the power 17 kilogram per metre cube मिलती है। मतलब 10 to the power 17 kilogram per metre cube के रेंज में हमको ये वैल्यू मिलती है। आप कैलकुलेट करके एक बार इसको वेरीफाई कर लेना। 10 to the power minus fifteen होता है भाई, R naught ten to the power minus fifteen होता है, माइनस फोर्टीन नहीं होता, ये क्लियर है, माइनस फिफ्टीन ही होता है। मुझे बस इसमें डाउट था 1.1 होता है कि 1.01 होता है।
बताएंगे बेटा, बताएंगे, हम कॉलेज नहीं गए हैं, ठीक है। चलो इधर आओ, 18 साल से पढ़ा रहे हैं, 18 साल की उम्र से पढ़ा रहे हैं, आओ इधर आओ। देखो भैया ये तुम्हारे पास क्या हो गया सर, 1.06 into ten to the power 17 KG पर मीटर क्यूब। ठीक है भैया, ठीक है भैया, हाँ भाई चल भाई, चल भाई, आ जाओ, आ जाओ, आ जाओ। भाई तुम लोग कैसे आदमी हो यार, एक दूसरे को इग्नोर कर रहे हो, ऐसी कौन बातें करता है यार, कौन बातें करता है ऐसे? क्रिस्टल क्लियर, यस सर। चलो तो डेंसिटी जो हमको मिली वो डेंसिटी हमको इंडिपेंडेंट मिली, और इतनी ज्यादा मिली कि इससे ज्यादा डेंस मटेरियल हम अपने जीवन में कुछ जानते ही नहीं। अभी तक जो सबसे डेंस चीज हम ढूंढे हैं वो न्यूक्लियस ढूंढे हैं, कि मतलब अगर एक मीटर क्यूब का एक डिब्बा बना लिया जाए, एक मीटर की साइड का एक डिब्बा बना लिया जाए, उस डिब्बे के अंदर अगर केवल न्यूक्लियस भर दिया जाए तो भैया उसको, उसका जो टोटल मास होगा वो ten to the power seventeen KG होगा। मतलब उसको उठाने के लिए मल्टी वर्ज, मल्टी फंक्शनल वाली क्रेन ले आनी पड़ेगी, तब कहीं जाके वो हिलेगा, और तब भी हिल जाए तो बड़ी बात है। अरे समझ रहे हो क्या? हाँ, इंडिपेंडेंट ऑफ ए हो जाता है, density is independent of A. ठीक है भैया, बहुत बढ़िया, यहां तक कहानी क्लियर हो रही है। अच्छा ये सब तो बताने की जरूरत है नहीं, आइसोटोप्स क्या होते हैं, आइसोटोन्स क्या होते हैं, आइसोबार्स क्या होते हैं, इन सबको बताने की तो कोई जरूरत है नहीं, मुझे नहीं लगता है कि इन सबको बताने की कोई जरूरत है। अच्छा सर चलो बहुत बढ़िया, इतनी बातें हमने सीख ली। अब ये देखो, ये देखो जरा, ये सवाल है तुम्हारे पास, कह रहा है mass number of two nuclei are in the ratio of four is to three, their nuclear densities will be in the ratio of, इनकी जो न्यूक्लियर डेंसिटी होगी इनका रेशियो क्या होगा, जो न्यूक्लियर डेंसिटीज होंगी इनका रेशियो क्या होगा, फटाक से आंसर बताओ तो जरा, न्यूक्लियर डेंसिटीज का रेशियो बताओ तो, न्यूक्लियर डेंसिटीज का रेशियो बताओ तो, देखिए कौन आंसर कर पाता है इसका, इसका आंसर तो कर ही ले जाओ यार। हाँ भाई, न्यूक्लियर डेंसिटी का रेशियो बताओ क्या होगा, न्यूक्लियर डेंसिटी का रेशियो बताओ क्या होगा। हाँ बोलो भैया, न्यूक्लियर डेंसिटी का रेशियो क्या होगा, क्या आंसर होगा इसका? हाँ भैया होगा, सेमीकंडक्टर्स भी होगा, सी, बहुत बढ़िया। चलो ये वाला सवाल बता दो, ये वाला सवाल बता दो, मेंस 25 जून सेकंड शिफ्ट 2022। देखिए कौन आंसर कर पाता है इसका, देखिए कौन आंसर कर पाता है इसका, इसका आंसर बता दो, इसका आंसर बता दो भाई, जल्दी बताओ।
सी आंसर है, इसका भी आंसर सी है। अच्छा बी है। देखो क्या है भाई, क्या एक्सप्रेशन है, R equals to R naught A की पावर वन बाई थ्री है। हम कह रहे हैं इसको ऐसे लिख लो, R by R naught equals to A की power one by three. Natural log यहां भी लगा है, यहां भी लगा है, दोनों साइड नेचुरल लॉग ले लो। Natural log R by R naught equals to one by three natural log है। वन बाई थ्री कांस्टेंट, ये वाई एक्सिस हो गया, वन बाई थ्री कांस्टेंट हो गया, ये एक्स एक्सिस हो गया। अरे समझ रहे हो क्या, अरे समझ रहे हो क्या? तो ये अपने पास सही आंसर कौन सा हो जाएगा, सही आंसर बी हो जाएगा, सही आंसर भाई साहब बी हो जाएगा, सही आंसर भाई साहब बी हो जाएगा। अरे क्लियर है क्या, अरे क्लियर है क्या? यस या नो में जवाब देना, यस या नो में जवाब देना। हाँ भैया, चलो भैया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, very good, very good sir, very good sir. अच्छा ये सवाल देखो तो, ये सवाल देखो तो, ये सवाल देखो क्या कह रहा है, the radius R of nucleus of mass number A can be estimated by the formula R equals to 1.3 into ten power minus fifteen A की power one by three. It follows that the mass density of nucleus is the order of mass of proton, mass of neutron दोनों बराबर है भैया। Mass of, mass of density of nucleus निकालना है यार, बोलो कौन सा आंसर लिखोगे इसमें? Density of nucleus, density of nucleus, बोलो तो जरा, बोलो तो जरा, क्या टाइम पास चीजें हैं यार। हाँ बोल भाई, बोल भाई, इसमें कुछ खास लग रहा है, कुछ कठिन लग रहा है क्या? जल्दी आंसर करेंगे। कुछ खास और कुछ कठिन लग रहा है क्या? नहीं सर, बहुत बढ़िया, क्या बात है, अपने को सीधे पता है यार ten to the power seventeen kilogram per metre cube के रेंज में होता है, तो हमने डायरेक्टली मार्क कर देना है यहाँ पे क्या answer sir, directly answer mark कर देना है डी। हाँ भैया चलो, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। इसके बाद देखो, ये देखो, ये क्या कह रहा, An unstable nucleus at rest breaks into nuclei which moves away with the velocities in the ratio of eight is to twenty-seven. The ratio of the radii of the nucleus is, बढ़िया सवाल है ये, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। देखो कौन इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट कर पाता है। इस सवाल के लिए मैं आपके सामने पेश करता हूं एक मिनट। हाँ भैया चलो शुरू हो जाओ, एक मिनट का टाइम है, अटेम्प्ट करो जरा इस क्वेश्चन को। तो देखिए कितने लोग, कितने लोग अभी तक जाग रहे हैं पेपर पेन लेके। इतना आसान जेई मेन, सही है, सही में। हाँ भैया ये सही में अठारह दो हजार अठारह, बढ़िया सवाल है, निकाल के आंसर बताइए, निकाल के आंसर बताइए। आंसर निकालना बहुत ज्यादा जरूरी है, मतलब तुम लोग एकदम सीरियसली ले लियो, चाहे कुछ भी हो जाए टिकेंगे एकदम लास्ट तक, पढ़ के जाएंगे, ऐसे ही सीरियस होके पढ़ लो। इसके बाद अब जो अगला सेशन मैं लेके आऊंगा इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन और ऑल्टरनेटिंग करंट का, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन और ऑल्टरनेटिंग करंट का सेशन लेके आऊंगा, ठीक है। और तुम लोग जुड़ना मत भूलना, कहां पे भैया, कहां पर भैया, physics by BNR, physics by BNR, ये मेरा टेलीग्राम चैनल है संकल्प भारत, ठीक है। इस पे मैं तुम लोगों को खूब सारा कंटेंट दे दूंगा प्रैक्टिस करने के लिए, इस पे जुड़ जाओ।
ठीक है भाई, इस पर जुड़ जाओ, physics by B N R at the rate Sankalp Bharat, इस पर ये टेलीग्राम ग्रुप है, इसको ज्वाइन कर लो, तुमको वहां बहुत सारा कंटेंट मिल जाएगा, बहुत सारी चीजें मिल जाएंगी पढ़ने समझने को। ठीक है, ठीक है बच्चों, चलो चलो भाई आ जाओ। देखो भाई इसका आंसर क्या करोगे, physics by B N R slash Sankalp Bharat, यही है। ठीक है, चलो एप्पल आंसर है, चलो आ जाओ, मैं देखता हूं, मैं भी सॉल्व करके देखता हूं। चलो कैसे करेंगे सर? सर हमको किसका रेट, हमका, हमको वेलोसिटी का रेशियो दे रखा है, V1 upon V2 दे रखा है। ओहो, V1 upon V2 दे रखा है सर, क्या सर 8/27, हमको क्या पता है? सुनो, an unstable heavy nucleus is at rest, एक न्यूक्लियस है वो रेस्ट पे है, ये ब्रेक होकर दो छोटे छोटे न्यूक्लियस बनाता है, तो इसका मास m1 हो जाता है, इसका मास m2 हो जाता है, इसकी रफ्तार v2 हो जाती है, इसकी रफ्तार v1 हो जाता है। अरे क्लियर है? अगर ऐसा हो जाता है तो हमको, हमको ये बात पता होनी चाहिए कि अगर इनिशियल मोमेंटम जीरो है तो फाइनल मोमेंटम भी जीरो होगा। अगर फाइनल मोमेंटम जीरो होगा तो इसका क्या मतलब है, m1 v1 equals to m2 v2, मतलब m1 upon m2 equals to क्या sir, m1 upon m2 equals to v2 upon v1। और मास को हम लिख सकते हैं डेंसिटी इंटू वॉल्यूम, और न्यूक्लियस की डेंसिटी कांस्टेंट रहती है, और वॉल्यूम को four upon three pi r cube, तो आर वन का cube upon rho into R two का क्यूब। अरे बोलो क्लियर है क्या? ये अपने पास हो गया V two upon V one, तो मतलब R one upon R two कितना हो जाएगा, ratio of their radius R one upon R two sir two by three, दो दूना चार दूना आठ, तीन त्रिक का नौ त्रिक सत्ताईस, two by three, B will be the right answer, B will be the right answer. जितने लोगों ने ए आंसर निकाला था, जितने लोगों ने ए आंसर निकाला था उनका आंसर गलत हो गया। अच्छा आशीष कुमार मुझे फॉर्मूला याद नहीं, मैंने तुक्का मार दिया। अरे गधेड़े, इसमें मैंने कौन सा फॉर्मूला यूज किया जो तुझे नहीं याद है? लीनियर मोमेंटम नहीं जानता, कंजर्वेशन ऑफ लीनियर मोमेंटम नहीं जानता, दोनों का मोमेंटम बराबर होगा एक दूसरे के ऑपोजिट डायरेक्शन में। पगला है क्या? छोटी छोटी बातें, छोटी छोटी चीजें, रोना, बस खाली रोना, हमको नहीं आता सर, हम फार्मूला नहीं याद कर पाए। पागल हो क्या, ऐसी बातें कौन करता है यार, इतनी छोटी छोटी चीजों में। ठीक है, हमारे पास एक ही दिल है, कितनी बार जीतोगे। चैनो अमन, चैनो अमन का देश है मेरा, इस देश में दंगा रहने दो लाल हमारे, रहने दो लाल हमारे, लाल हरे में मत बांटो, इसे शान है तिरंगा रहने दो। अच्छा, अरे बात है, क्या बात है भाई, क्या बात है, बहुत बढ़िया, भारत माता की जय, बहुत अच्छा, बहुत बढ़िया, वेरी गुड। चलो भाई यहां देखो तो जरा, यहां देखो जरा, तो ये देखो अब सेम सवाल रिपीट होके आ गया। ये कब का क्वेश्चन है सर? ये 2023 का सवाल है। ये किसका क्वेश्चन है? ये 2018 का सवाल। अब देख 2018 का सवाल just as it is repeat हो गया 2023 में। सोच क्या दे रखा है तुझे, दे रखा है डायरेक्टली क्या, the ratio of their nuclear sizes, मतलब किसका, रेडियस का रेशियो दे रखा है। रेडियस का R one upon R two कितना दे रखा है सर? ये वन बाई टू की पावर वन बाई थ्री दे रखा है। क्या पूछ रहा है, their respective speed ratio is N is to one. तो हम क्या जानते हैं, R one upon R two का cube equals to V one, V two upon V one. अरे देखना, देख यार, अगर तूने 2018 का ये क्वेश्चन लगाया होता तो दो हजार, दो हजार किसका तेईस का ये सवाल क्या हलवा क्वेश्चन था।
सर पहले ऐसे क्वेश्चन कर ही नहीं पाते थे कि कर ही नहीं पाता ही नहीं कि कैसे स्टार्ट, पता ही नहीं कि कैसे स्टार्ट करूं। अभी चल रहा है, अभी पता चल रहा है, अभी पता चल रहा है, अभी पता चल रहा है। जब अच्छे से पढ़ेगा सब पता चलेगा। सारी प्रॉब्लम वही होती है कि हमें कंटेंट ही नहीं पता होता कि हमें एक्चुअल कंटेंट पढ़ना क्या है, समझ रहे हो ना। अच्छा ये तीन सौ इकहत्तर, ये तीन सौ इकहत्तर पे घूम रहा है, इसको चार सौ तो पहुंचाओ यार तुम लोग। हाँ भाई बोलो बच्चों, बोलो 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 बोलो, देखते हैं कौन ये पचपन लोगों में कौन रात, कौन रात के एक बजे तक मेरे साथ टिकता है जब तक पूरा पोर्शन खत्म नहीं हो जाता है। R one upon R two का cube equals to V two upon R one upon R two का cube equals to V two upon V one. अरे भैया तो R one upon R two कितना हो जाएगा sir? R one upon R two two by one हो जाएगा। भाई आंसर दो हो जाएगा। देख रहा है लप्पू सा सवाल, लप्पू सा सवाल, कितना आसान क्वेश्चन है। चल अब इसके बाद हमारे पास हमारा अगला हिस्सा आ जाता है जिसका नाम है भैया mass defect and binding energy. सोचो इतनी छोटे छोटे क्वेश्चन बन गए किस पर, एक छोटे से फॉर्मूले पर, that is density of the, density of the nucleus and size of the nucleus. बस खत्म। इतनी छोटी छोटी बातों पे आपको आपके जेई मेंस में क्वेश्चन मिल जाएगा। लेकिन अगर आपने सिलेबस पढ़ा ही नहीं होगा, आपने कंटेंट प्रैक्टिस ही नहीं किया होगा, तो आपसे क्वेश्चन कहां से निकलेगा, समझ रहे हो। मेंस कठिन नहीं है, मेंस कठिन नहीं है, बट मेंस को करने के लिए थोड़ा इंटेंट अच्छा होना चाहिए, थोड़ा ना आपको सब कुछ पढ़ा हुआ होना चाहिए, आपका कॉन्फिडेंस लेवल थोड़ा बेहतर होना चाहिए, तभी आप मेंस में अच्छा कर पाएंगे, अदरवाइज अटक जाएंगे। ठीक है, दिलों की नफरत को निकालो वतन के, इन दुश्मनों को मारो, ये देश है खतरे में, ए मेरे वतन हम वतन भारत मां के सम्मान को बचा लो। अरे पगले हो क्या आप? ठीक है, भारत बहुत सुरक्षित देश है, चलो आ जाओ पढ़ाई करो। सर के देसी हथियार से mains as well as advance के भी सवाल हो जाते हैं। हो जाएगा भाई, हो जाएगा, अभी चिंता मत कर, अभी मेंस का सेशन खत्म हो जाएगा, एडवांस लेके आएंगे, चुटकियों में निकलवाएंगे एडवांस का यार। आओ तो पहले तुम पढ़ाई तो करो यार। Mass defect and binding energy, जब हम बात करते हैं, जब हम बात करते हैं mass defect and binding energy का, तो ये होता क्या है? सोचो, मास डिफेक्ट और बाइंडिंग एनर्जी का कॉन्सेप्ट आया कहां से? आया यहां से कि भैया ये सोचो, हम जब बात करते हैं न्यूक्लियस की, जब हम बात करते हैं किसकी, जब हम बात करते हैं न्यूक्लियस की, तो न्यूक्लियस में क्या है भैया? न्यूक्लियस के अंदर प्रोटॉन है, न्यूट्रॉन है। बॉन्डिंग कैसी है सर? प्रोटॉन प्रोटॉन की बॉन्डिंग है, प्रोटॉन न्यूट्रॉन की बॉन्डिंग है, और न्यूट्रॉन न्यूट्रॉन की बॉन्डिंग है। ये न्यूक्लियस के अंदर बहुत टाइटली पैक्ड न्यूक्लियॉन्स है। मान लीजिए हमने कहा, देखिए मास डिफेक्ट की स्टोरी कहां से आई वो मैं आपको समझा रहा हूं। मान लीजिए हमने कहा ये न्यूक्लियस है, इस न्यूक्लियस के अंदर दस प्रोटॉन है, या मान लीजिए मैं कह रहा हूं सिंपल अपना अलजेब्रा लेके चलते हैं, जेड प्रोटॉन है, जेड क्या है सर? जेड प्रोटॉन है sir, A minus Z neutron है, ठीक है, जेड प्रोटॉन है और ए माइनस जेड न्यूट्रॉन है। एक प्रोटॉन का मुझे मास पता है और न्यूट्रॉन का भी मास मुझे पता है, तो जो मास ऑफ न्यूक्लियस होगा, कितने लोगों को यह बात क्लियर हो रही है कि मास ऑफ न्यूक्लियस जब हम लिखेंगे तो इसको हम लिख सकते हैं mass of Z into Z into mass of proton plus A minus Z into mass of neutron. कितने लोगों को यह बात क्लियर है कि हम ये लिख सकते हैं मास ऑफ न्यूक्लियॉन्स? ये क्या है? मास ऑफ न्यूक्लियस। समझ लो, ध्यान से सुनो, मास ऑफ न्यूक्लियस जो निकल के आ रहा है ये हमारे पास Z M P plus A minus Z M N निकल के आ रहा है, और हमने देखा कि हमको एक वैल्यू मिली। इस मास को हम लोगों ने कहा कि सर ये हमारे पास थ्योरेटिकल मास है। कौन सा मास है भैया? ये हमारा थ्योरेटिकल मास है। प्रैक्टिकली जब हमने न्यूक्लियस के मास को वे किया, प्रैक्टिकली जब हमने न्यूक्लियस के मास को वे किया, मतलब न्यूक्लियस का मास क्या कि पूरे एटम के मास में से इलेक्ट्रॉन के मास को घटा दिया। ये किसका न्यूक्लियस था? एक एटम था जिसको हम एक्स जेड ए से प्रेजेंट कर रहे थे। तो हम कह रहे हैं, हम कह रहे हैं भैया ये अपने पास कितना है सर? ये हमारे पास अगर हम प्रैक्टिकल मास की बात करें तो इसमें टोटल कितने न्यूक्लियॉन्स, इसका टोटल मास कितना होगा सर? मास ऑफ एक्स, ठीक है। इसमें से मैं क्या माइनस कर दूं? इसमें से मैं जेड एम ई माइनस कर दूं, मास ऑफ इलेक्ट्रॉन्स। कितने इलेक्ट्रॉन्स हैं? अगर न्यूट्रल एटम है तो जेड प्रोटॉन्स है तो जेड इलेक्ट्रॉन्स है। इस मास को कहा गया प्रैक्टिकल मास और इस मास को कहा गया थ्योरेटिकल मास, मतलब sum uh, sum of mass of nucleons. बहुत अच्छे से बहुत ध्यान से सुनिएगा, बहुत अच्छे से बहुत ध्यान से सुनिएगा। थ्योरेटिकल मास क्या है सर? मास ऑफ न्यूक्लियस। क्या है बच्चा? Theoretical mass, mass of nucleus मतलब मास ऑफ प्रोटॉन्स, जितने जेड प्रोटॉन्स थे उन सबका, उन सबका मास ले लिया और ए माइनस जेड न्यूट्रॉन्स थे उन सबका मास ले लिया, दोनों के मास को जोड़ दिया, तो ये जो मास मिला ये थ्योरेटिकल मास मिला और ये न्यूक्लियस के मास के बराबर आना चाहिए था। लेकिन जब हमने प्रैक्टिकली न्यूक्लियस का मास कैलकुलेट किया, मतलब एटम के मास में से इलेक्ट्रॉन के मास को घटा दिया, अरे बात समझ आ रही है, तो हमको जो मास मिला वो एम प्रैक्टिकल मिला। और देखने वाली बात यह थी कि जो प्रैक्टिकल मास था वो थ्योरेटिकल मास से कम था। प्रैक्टिकल मास जो था वो थ्योरेटिकल मास से कम था, मतलब mass of nucleus, mass of nucleus कम था किससे? मास ऑफ न्यूक्लियॉन से। अरे समझ रहे हो क्या? मास ऑफ न्यूक्लियस जो था, मास ऑफ न्यूक्लियस जो था ये कम था किससे? मास ऑफ न्यूक्लियॉन से, sum of mass of all the nucleons. तो हमने ये कहा, हमने ये कहा कि जब भी यूनिवर्स का फॉर्मेशन हुआ होगा तो ये न्यूक्लियस बना है, ये न्यूक्लियस इतना स्टेबल क्यों है? क्यों है? क्योंकि जब ये न्यूक्लियॉन्स जुड़े होंगे बिग बैंग में, जब ये न्यूक्लियॉन्स जुड़े होंगे और जब जुड़ के ये न्यूक्लियस बनाए होंगे तो इनका जो मास में कमी आई है, जो मास में कमी आई है, पहले देखो न्यूक्लियस का जो मास है, जो न्यूक्लियस का एक्चुअल मास है वो उसके थ्योरेटिकल मास से कम है। अरे बात समझ आ रही है? तो जो न्यूक्लियॉन्स पहले न्यूट्रॉन प्रोटॉन्स थे, जब ये कंबाइन होकर एक न्यूक्लियस बनाए तो जो मास में कमी आई वही मास किसमें चला गया? इनको बांधने वाली एनर्जी में, जिसका नाम होता है बाइंडिंग एनर्जी। अरे बात समझ आ रही है? और जितने मास की कमी होती है that is delta M, it is equal to क्या sir? Theoretical mass minus practical mass, theoretical mass minus practical mass. ये जो कमी है, इस कमी को मास डिफेक्ट का नाम दिया जाता है। अरे बोल समझ आया क्या?
मोहिनी गुप्ता कह रही है sir recoil velocity and x-ray करा दो प्लीज। बेटा रिकॉइल वेलोसिटी तो करा दिए, एक्सरे सिलेबस में नहीं है JEE mains के। रिकॉइल वेलोसिटी करा दिए, एक्सरे सिलेबस में नहीं है JEE mains के, ठीक है। तो एक्सरे जब कभी जेई एडवांस का टाइम आएगा तो हम एक्सरे करा देंगे। नहीं है बेटा, नहीं है बेटा, नहीं है बेटा, अभी हम देखे हैं सिलेबस, काहे चिंता कर रहे हो, ठीक है, ठीक है भाई। हाँ चलो सर, चलो भाई। तो मास डिफेक्ट क्या कहते हैं, मास डिफेक्ट क्या होता है, डेल्टा एम क्या होता है, ठीक है। जब हम मास डिफेक्ट की बात करते हैं तो इसको लिखा जाता है theoretical mass minus practical mass. Theoretical mass कितना है सर? थ्योरेटिकल मास है Z M P plus A minus Z M N, ठीक है, ए माइनस जेड एम एन। और प्रैक्टिकल मास क्या है? प्रैक्टिकल मास है sir minus mass of X minus Z M E. अरे क्लैरिटी है। जब हम इस पूरे को सॉल्व करते हैं तो डेल्टा एम लिखा जाता है Z M P plus A minus Z M N plus A minus Z M N minus mass of X plus Z M. ये हमारे पास पूरा सॉल्यूशन आ जाता है किसका? ये हमारे पास पूरा सॉल्यूशन हो जाता है मास डिफेक्ट का। अरे क्लियर है। अब इतना जो मास का कमी आया है, ये जो मास का कमी आया है ये किस फॉर्म में गया? This mass wents to form of binding energy. सुनिएगा, ये जो मास में कमी आती है ये किसमें चला गया सर? मास की जो कमी है ये बाइंडिंग एनर्जी में चली जाती है, ठीक है। सर JEE mains में है सर एक्सरे? नहीं है भाई, नए सिलेबस में नहीं है। JEE mains 2024 के नए सिलेबस में एक्सरेज नहीं है। कि है क्या? इस बस एक रिक्वेस्ट है सर, इस वीक करंट इलेक्ट्रिसिटी करवा दो प्लीज। अच्छा अच्छा भैया, ओके, चलो हम कोशिश करेंगे। इस वीक तो नहीं पॉसिबल है क्योंकि अगला ईएमआई एंड एसी का सेशन आने वाला है, उसके बाद करंट इलेक्ट्रिसिटी की बात करेंगे, ठीक है।
नहीं है बेटा। 2024 के नए सिलेबस में एटम्स एंड न्यूक्लियाई में अल्फा पार्टिकल स्कैटरिंग एक्सपेरिमेंट है, रदरफोर्ड है, Bohr's model, energy level, hydrogen atom है, composite size of nucleus, atomic mass है, मास एनर्जी रिलेशन है, मास डिफेक्ट है, बाइंडिंग एनर्जी पर न्यूक्लियॉन है, इट्स वेरिएशन विथ मास है, न्यूक्लियर फिजन एंड न्यूक्लियर फ्यूजन है। बेटा एक्सरेज नहीं है, एक्सरेज नहीं है JEE mains में। जितने लोगों को लग रहा है कि एक्सरे है JEE mains में, प्लीज वो लोग अपना ठीक कर लें कि JEE mains में एक्सरे नहीं है। भाई हम सिलेबस देख के अपना कंटेंट तैयार किए थे। सर एसएचएम वेव्स करा देना प्लीज पहले। अच्छा ठीक है, पहले ये वाला करा दूं, ईएमआई एसी करा दूं, उसके बाद एसएचएम एंड वेव्स करा दूंगा, ठीक है। यस सर, पहले ईएमआई एसी उसके बाद एसएचएम वेव्स, ठीक है। चलो बाइंडिंग एनर्जी की बात कर लेते हैं। तो जब हम बाइंडिंग एनर्जी की बात करते हैं तो जो मास गया है, इस बाइंडिंग एनर्जी को डिफाइन करने के लिए एक साइंटिस्ट आते हैं जिनका नाम होता है भैया, जिनका नाम क्या होता है, जिनका नाम होता है आइंस्टाइन। और वो कहते हैं कि जो मास गायब हुआ है वो एनर्जी की फॉर्म में गया है, और कितनी एनर्जी गई है sir, delta M into C square joule, delta M into C square joule, इतनी एनर्जी गई है। और जब हम इसमें ये डेल्टा एम रखते हैं तो ये डेल्टा एम किसमें है सर, ये एएमयू में है। यहां ये जो आंसर मिल रहा है ये किसमें मिल रहा है सर, जूल में मिल रहा है। तो डेल्टा एम मेरा यहां पर किसमें है सर, केजी में है। तो अगर मुझे इसको एएमयू में रखना है, अगर मुझे इसको एएमयू में रखना है तो मैं क्या करूंगा सर, एएमयू में रखने के लिए 1.67 point six seven into ten to the power minus twenty seven से मल्टीप्लाई कर दूंगा। स्पीड ऑफ लाइट कितना है sir, three into ten to the power three into ten to the power eight metre per second. अच्छा भैया three into ten to the power eight metre per second. अच्छा अभी जूल को इलेक्ट्रॉन वोल्ट में कन्वर्ट करोगे तो कितना हो जाएगा, 1.6, ध्यान से सुनो, 1.6 point six into ten to the power ten to the power minus nineteen, ten to the power minus nineteen, ये किसमें हो गया सर, इलेक्ट्रॉन वोल्ट में हो गया। ये हमारे पास क्या आया सर, ये हमारे पास बाइंडिंग एनर्जी आया। और जब हम इस पूरे को सॉल्व करते हैं तो ये बाइंडिंग एनर्जी हमारे पास क्या निकल के आती है, बाइंडिंग एनर्जी हमारे पास क्या निकल के आती है सर, ये हमारे पास निकल के आती है डेल्टा एम की वैल्यू हमारे पास निकल के आती है, क्या निकल के आती है भैया, जूल को इलेक्ट्रॉन वोल्ट में कन्वर्ट करना है तो 1.6 point six into ten to the power minus nineteen से डिवाइड कर दिए, इलेक्ट्रॉन वोल्ट में कन्वर्ट हो गया। तो ये हमारे पास निकल के आता है डेल्टा एम एएमयू में, याद रखना डेल्टा एम किसमें, एएमयू में, 931.5 मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट। ये हमारे पास बाइंडिंग एनर्जी निकल कर आता है। बोलो बात समझ आ रही है क्या सर? सिलेबस कब खत्म कर दोगे? आज वाला, आज वाला तो सिलेबस खत्म कर देंगे, आज वाला तो सिलेबस खत्म कर देंगे भैया। अभी कितना बज रहा है? अभी तो 11 बज रहा है यार, मतलब साढ़े बारह एक बजे तक खत्म हो जाएगा, ठीक है। चलो आ जाओ, ये हमारे पास बाइंडिंग एनर्जी हो गया। तो हमने सोचा क्या जिसकी बाइंडिंग एनर्जी ज्यादा है, क्या जिसकी बाइंडिंग एनर्जी ज्यादा है वो ज्यादा स्टेबल होगा, वो न्यूक्लियस ज्यादा स्टेबल होगा, ठीक है। हाँ चलो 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 भाई चलो चलो आ जाओ, पहले पढ़ते हैं, पहले पढ़ते हैं, पहले फोकस के साथ पढ़ते हैं, स्पैम मत करो, पहले पढ़ लो, पढ़ लो। अभी जब हमारा लेक्चर खत्म हो जाएगा, अगर तुम सब के सब यहां बने रहोगे तो लेक्चर के लास्ट में मैं तुम सबसे बात करूंगा, तुम्हारे एक एक कमेंट पढ़ूंगा, एक एक कमेंट का आंसर करूंगा, प्रॉपर रिस्पॉन्ड करूंगा, तुम्हें मोटिवेट करके, सिखा के, पढ़ा के, बता के तभी जाऊंगा यहां से। आगे की सारी प्लानिंग डिस्कस करके जाऊंगा, लेकिन अभी पहले पढ़ो।
अभी पहले पढ़ो, ठीक है। डेल्टा एम से बाइंडिंग एनर्जी क्या हो जाता है sir? Delta M into 931.5 mega electron volt. तो सवाल ये आया, क्या जिसकी बाइंडिंग एनर्जी ज्यादा होगी, क्या जिस न्यूक्लियस की, क्या जिस न्यूक्लियस की बाइंडिंग एनर्जी, बाइंडिंग एनर्जी ज्यादा होगी, क्या जिस न्यूक्लियस की बाइंडिंग एनर्जी ज्यादा होगी वो न्यूक्लियस, वो न्यूक्लियस ज्यादा स्टेबल होगा, वो न्यूक्लियस ज्यादा स्टेबल होगा? बोलो यस या नो, बोलो यस या नो। क्या जिस न्यूक्लियस की बाइंडिंग एनर्जी ज्यादा होगी वो न्यूक्लियस ज्यादा स्टेबल होगा? आंसर क्या होगा सर? आंसर क्या होगा सर? यस या नो। सोचो, ये जो एनर्जी का लॉस हो रहा है, जिसमें जितना ज्यादा मास का लॉस हो रहा है उसमें उतनी ज्यादा एनर्जी आ रही है, और वो एनर्जी कहां जा रही है? उन प्रोटॉन न्यूट्रॉन्स को बांधने में। तो क्या जिसके पास, जिसका एनर्जी लॉस जितना ज्यादा होगा उसके पास उतनी ज्यादा बाइंडिंग एनर्जी, मतलब उसकी, उसकी स्टेबिलिटी उतनी ज्यादा होगी? तो आंसर आया नहीं सर, नहीं सर। क्यों सर, क्यों सर, क्यों नो कह रहे हो? मैं कह रहा हूं कि इससे फर्क ही नहीं पड़ता कि न्यूक्लियस के पास बाइंडिंग एनर्जी कितनी है। It is like a expense in a family. जैसे मैं कहूं कि एक फैमिली की इनकम जो है वो दस हजार है और उस फैमिली में दो लोग रहते हैं, और एक फैमिली की इनकम बीस हजार है, उस फैमिली में दस लोग रहते हैं, तो कौन ज्यादा स्टेबल होगा? सोचो, एक फैमिली की इनकम दस हजार है, उसमें दो लोग रहते हैं, और एक फैमिली की इनकम बीस हजार है, उसमें दस लोग रहते हैं, कौन ज्यादा स्टेबल होगा? कौन ज्यादा स्टेबल होगा? सर जिसमें दो लोग रहते हैं। क्यों? क्योंकि उनके पास पर पर्सन जो एक्सपेंस आ रहा है वो ज्यादा आ रहा है। अरे क्लियर है, एक आदमी पे पांच हजार आ रहा है और एक जगह एक आदमी के ऊपर दो हजार आ रहा है। तो भैया सेम है यहां पे कि एनर्जी का डिस्ट्रीब्यूशन पर न्यूक्लियॉन कितना हो रहा है यह डिसाइड करेगा कि आपका जो, आपका जो न्यूक्लियस है वो कितना स्टेबल है। तो stability of nucleus, stability of, stability of nucleus, nucleus की जो स्टेबिलिटी है वो किस पर डिफाइन होती है? वो डिफाइन होती है बाइंडिंग एनर्जी पर न्यूक्लियॉन पर, बाइंडिंग एनर्जी पर न्यूक्लियॉन पे। अच्छा सर, सर बाइंडिंग एनर्जी क्या है सर? बाइंडिंग एनर्जी है हमारे पास डेल्टा एम इंटू 931.5, 931.5 मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट। ये हमारे पास बाइंडिंग एनर्जी, ये हमारे पास क्या है भैया? बाइंडिंग एनर्जी है। तो बाइंडिंग एनर्जी पर न्यूक्लियॉन क्या होगा? बाइंडिंग एनर्जी पर न्यूक्लियॉन क्या होगा सर? ये हो जाएगा आपके पास binding energy divided by A, binding energy divided by A, that is equal to delta M, delta M by A into 931.5 mega electron volt, 931.5 mega electron volt. बोलो बात समझ आ रही है क्या?
बोल बेटा बात समझ आ रही है क्या? यस या नो में जवाब देना, यस या नो में जवाब देना। बोलो मेरे बच्चे, बोलो मेरे शेर, जल्दी बताओ। बने हुए हो तुम लोग यार, क्या बात है यार, दिल जीत लिए हो तुम लोग आज मेरा, सही बता रहा हूं यार, सही बता रहा हूं बच्चों। चलो बहुत बढ़िया, वेरी गुड वेरी गुड, आ जाओ। यस सर, कहानी समझ आ रही है सर, कहानी समझ आ रही है। तो ये हमारे पास एक बाइंडिंग एनर्जी पर न्यूक्लियॉन और नंबर ऑफ न्यूक्लियॉन्स का ग्राफ ड्रॉ किया गया। और ये ग्राफ क्या मिला कि भैया जब हम बात करते हैं, जब हम बात करते हैं इसकी, तो देखो ये हमारा बाइंडिंग एनर्जी पर न्यूक्लियॉन का ग्राफ कुछ इस हिसाब से चलता है, ऐसे चलता है। तो हमने देखा कि सबसे ज्यादा स्टेबल कौन है। जब हमने देखा सबसे ज्यादा स्टेबिलिटी की बात, तो आयरन जो था वो हमको सबसे ज्यादा स्टेबल नजर आया। आयरन की जो एनर्जी होती है वो 8.8 मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट पर न्यूक्लियॉन होती है। 8.8 मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट पर न्यूक्लियॉन होती है। सबसे स्टेबल न्यूक्लियस आयरन का होता है। जो छोटे हैं वो भी अनस्टेबल है, जो बहुत बड़े न्यूक्लियॉन्स है जैसे यूरेनियम यूरेनियम है, ये इनकी भी, इनकी भी जो एनर्जी है, इनकी भी जो स्टेबिलिटी है वो बहुत कम है। ये जो होते हैं ये क्या करते हैं, ये टूट के दो छोटे छोटे न्यूक्लियस बना लेते हैं, और ये जो होते हैं ये जुड़ के क्या करते हैं, ये सर जुड़ के एक हैवी न्यूक्लियस बना के खुद को स्टेबल करते हैं। जो इधर होते हैं ये टूटते हैं, ये न्यूक्लियर फिजन शो करते हैं। जो इधर वाले होते हैं ये जुड़ते हैं और ये न्यूक्लियर फ्यूजन शो करते हैं। बोलो बात समझ आ रही है क्या? अरे बोलो बात समझ आ रही है क्या? बहुत आसान बात है, बहुत आसान बात है, बहुत आसान बात है। इसका मैं तुमको होमवर्क दे रहा हूं, इसके बारे में थोड़ा अच्छे से थ्योरी पढ़ लेना। क्या थ्योरी पढ़ोगे कि सर जिनकी बाइंडिंग एनर्जी पर न्यूक्लियॉन, जो इधर वाले हैं जिनका साइज छोटा है और बाइंडिंग एनर्जी पर न्यूक्लियॉन कम है, ये जुड़कर क्या करते हैं सर, हैवी न्यूक्लियस बनाने की कोशिश करते हैं ताकि बाइंडिंग एनर्जी पर न्यूक्लियॉन इनकी अच्छी हो सके और ये स्टेबल हो जाए। तो इधर वाले जो न्यूक्लियॉन्स होते, इधर वाले जो अपने एलिमेंट्स होते हैं, न्यूक्लियस होते हैं, ये क्या करते हैं, न्यूक्लियर फ्यूजन शो करते हैं। या यूरेनियम यूरेनियम लाई करता है, इसकी बाइंडिंग एनर्जी पर न्यूक्लियॉन ठीक ठाक कम होती है भाई, और अगर ठीक ठाक कम होती है तो भैया ये आसानी से टूट जाते हैं, हाईली अनस्टेबल होते हैं। अगर न्यूक्लि-, अगर एक यूरेनियम है उसके ऊपर एक न्यूट्रॉन फेंक के मार दो ना, मतलब हाथ से ना फेंक के मार दो, एक किसी भी एक्सेलरेटर से एक न्यूट्रॉन को एक्सेलरेट करा के फेंक के मार दो, तो जब वो न्यूट्रॉन गिरता है ना उस यूरेनियम के ऊपर, उस यूरेनियम को तोड़ देता है, खटाक से तोड़ता है, तुरंत बेरियम और क्रिप्टॉन बन जाता है, दो मेटल्स बन जाते हैं। और जब वो दो मेटल्स बनते हैं तो वो स्टेबल हो जाते हैं, साथ में तीन हाई एक्सेलरेटेड न्यूट्रॉन्स दे देते हैं, और फिर वो न्यूट्रॉन्स अलग यूरेनियम से टकराते हैं, और ये रिएक्शन होती है पूरी न्यूक्लियर फिजन की, जिसके बारे में अभी हम आगे चर्चा करेंगे। ठीक है भैया, चलो भाई, चलो भाई, बहुत बढ़िया। हाँ बैच में तो हम पूरा थ्योरी दिए हैं इसका करने के लिए, ठीक है। चलो आ जाओ, आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। अब देखो ये सवाल आ गया, ये सवाल क्या कह रहा है, सवाल कह रहा है there is the binding energy per nucleon. इतना ही न्यूक्लियस में पढ़ना है, न्यूक्लियस में बस इतना ही पढ़ना है, size of nucleus, binding energy, stability of nucleus, that's it, और कुछ नहीं।
मास डिफेक्ट, बस यही आपका पूरा, यही आपका पूरा न्यूक्लियाई खत्म हो जाता है। अब न्यूक्लियाई के सवाल देखो क्या कह रहा है, assertion the binding energy per nucleon is practically independent of the atomic number of the nuclei of mass number in the range 30 to 170। 30 से लेकर 170 के बीच में जो बाइंडिंग एनर्जी पर न्यूक्लियॉन है वो प्रैक्टिकली जो है वो ए पर डिपेंड नहीं करती है। हाँ सर बिल्कुल नहीं करती है। यहां देखो, यहां देखो, यहां से लेकर यहां तक का जो बाइंडिंग एनर्जी है वो लगभग एक रेंज में आता है। बाइंडिंग एनर्जी एक रेंज में आता है जो प्रैक्टिकली इंडिपेंडेंट होता है एटॉमिक नंबर पर। प्रैक्टिकली इंडिपेंडेंट होता है किस पर? Atomic number for the nuclei of mass number in the range 30 to 170। ठीक है, चलो भैया बहुत बढ़िया। एटॉमिक नंबर का मतलब क्या है? नंबर ऑफ प्रोटॉन्स पे डिपेंड नहीं करता है। ठीक है, अच्छा दूसरा स्टेटमेंट क्या कह रहा है? Nuclear force is a short range force. बहुत बढ़िया, both A and R, both A and R are true but R is not the correct explanation of A, B will be the right answer. बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया भाई, बहुत बढ़िया बच्चों, बहुत बढ़िया, वेरी गुड। चलो आ जाओ अगले सवाल की तरफ चलते हैं, अगले सवाल की तरफ चलते हैं। अगला सवाल देखो क्या कह रहा है। अगला सवाल कह रहा है ए से बी और डी बने, यहां से कुछ एनर्जी निकली। In the given nuclear reaction the approximate amount of energy released will be, कितना एनर्जी रिलीज होगा, कितना एनर्जी रिलीज होगा, समझो समझो समझो। ये तुम्हारे पास इक्वेशन है ए इक्वल्स टू क्या है 92 238। बहुत अच्छे से समझने की कोशिश करना। ये क्या बना, ये बना B, that is 90, that is 90 और यहां पे कितना 234 और प्लस डी बना कितना 24 और फिर उसके साथ क्या निकला सर क्यू। आपसे सवाल क्या पूछा गया, in the given nuclear reaction the approximate amount of energy released will be, approximately कितना एनर्जी रिलीज हुआ। तो सोचो, अब मैं तुमको एक चैलेंज देता हूं, एनर्जी रिलीज हुआ, क्यों रिलीज हुआ होगा? ये अपने पास रिएक्टेंट साइड है, ये अपने पास प्रोडक्ट साइड है, तो जो ये एनर्जी आई है ये कहां से आई है? ये अपने पास रिएक्टेंट साइड है, ये अपने पास प्रोडक्ट साइड है। रिएक्टेंट साइड टूट के दो प्रोडक्ट बना, दो प्रोडक्ट क्यों बनना पड़ा? क्योंकि ये अनस्टेबल था और जब टूटा तो ये क्या हुआ, थोड़ा स्टेबल हो गया, मतलब इसने कुछ एनर्जी लूज करी। अरे बात समझ आ रही है? तो जो एनर्जी लूज करी वो एनर्जी कहां से आई, वो एनर्जी कहां से आई सर? मास में कमी होने की वजह से आई। तो किसका मास ज्यादा होगा, रिएक्टेंट का कि प्रोडक्ट का? बोलो भैया किसका मास ज्यादा होगा, रिएक्टेंट का कि प्रोडक्ट का? फील होना चाहिए सवाल का, रिएक्टेंट का मास ज्यादा होगा कि प्रोडक्ट का मास ज्यादा होगा? ये रिएक्टेंट टूट के दो छोटे छोटे प्रोडक्ट बनाया और कुछ एनर्जी दिया, तो ऑब्वियस सी बात है वो एनर्जी कहां से आई होगी, वो एनर्जी कहां से आई होगी सर? मास में कमी की वजह से आई होगी। तो अपने पास रिएक्टेंट साइड का मास ज्यादा होगा, प्रोडक्ट साइड का मास कम होगा। तो डेल्टा एम क्या होगा, mass of reactant minus mass of product. तो मास ऑफ रिएक्टेंट क्या लिखोगे, मास ऑफ रिएक्टेंट क्या लिखोगे? देखो ये मास दे रखा है कितना 92, mass of 92 A 238 that is 238.0 5079 plus 931.5 mega electron volt divided by C square. मतलब डायरेक्टली तुमको ये डेल्टा एम दे रखा है, ये और ये भी, ये भी तुमको एम दे रखा है, ये भी तुमको एम दे रखा है, और ये भी तुमको एम दे रखा है। 931.5 मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट सब में डिवाइड कर रखा है, मल्टीप्लाई कर रखा है। उधर जब हम एनर्जी की बात करेंगे तो इन सब में 931.5 मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट आ जाएगा। अरे क्लियर, मास देने का मतलब समझ रहे हो, ये तुम्हारे पास डेल्टा एम है, यहां से तुमको डेल्टा एम अपना उठाना है, यहां से तुमको तीनों जगह से डेल्टा एम अपना उठाना है। अरे क्लैरिटी है। तो जब तुम बात करोगे mass of reactant minus mass of product की, तो याद रखना तुम किसके रिएक्टेंट और प्रोडक्ट की बात कर रहे हो, न्यूक्लियस की बात कर रहे हो, ना कि तुम एटम की बात कर रहे हो। और जब न्यूक्लियस की बात करोगे तो यह ध्यान रखना, जब न्यूक्लियस की बात करोगे तो यह ध्यान रखना कि भैया एटम के मास में से इलेक्ट्रॉन का मास माइनस होगा। अरे बोलो ठीक है, अरे बोलो ठीक है, रिएक्टेंट का मास कम होगा, रिएक्टेंट का मास ज्यादा होगा, प्रोडक्ट का मास कम होगा। यहां जो मास की कमी आई वही तो यहां एनर्जी के फॉर्म में निकला। बोलो समझ आया क्या? अरे बोलो समझ आया क्या? यस या नो में जवाब देंगे भैया, कमेंट बॉक्स चलते रहना चाहिए, और समझ आ रहा है तो बोलेंगे भारत माता की जय। तो जब हम रिएक्टेंट का मास लिखेंगे तो क्या लिखेंगे भैया, क्या लिखेंगे sir? Mass of, mass of A minus mass of A minus A के मास में से हमने क्या कर दिया, ए के मास में से क्या कर दिया मैंने 92 इलेक्ट्रॉन्स का मास माइनस कर दिया, 92 मास ऑफ इलेक्ट्रॉन माइनस कर दिया, ये रिएक्टेंट हो गया। जब प्रोडक्ट की बात कर रहे हैं तो दो चीजें बन रही है, तो जब हम मास ऑफ बी लिख रहे हैं तो इसमें से हम 90 मास ऑफ इलेक्ट्रॉन्स को माइनस कर देंगे, 90 मास ऑफ इलेक्ट्रॉन्स को माइनस कर देंगे। फिर उसके बाद यहां पर अपने पास क्या है, ये देखो ऐसे बड़ा ब्रैकेट लगा दो। फिर उसके बाद ये भी तो जा रहा है, ये भी तो अपने पास जा रहा है, तो भैया ये कितना मास लेके जा रहा है, ये मास जा रहा है, मास ऑफ डी माइनस कितने इलेक्ट्रॉन्स का मास माइनस कर देंगे, मास ऑफ 2 इलेक्ट्रॉन्स को माइनस कर देंगे। तो जब हम इस पूरे को सॉल्व करेंगे ना, पूरे को सॉल्व करेंगे ना बेटा, तो बहुत कुछ खास अंतर नहीं नजर आएगा। अगर तुम देखोगे ना, देखोगे ना तो तुमको क्या लगेगा कि जो तुम्हारा डेल्टा एम है ना वो किसके बराबर है, वो किसके बराबर है, मास ऑफ ए माइनस, देखो mass of A minus mass of B, ये माइनस, ये अभी देखो ये माइनस और ये माइनस दोनों जुड़ जाएंगे, बड़े ब्रैकेट के अंदर है सब प्लस हो जाएगा, और ये अंदर मल्टीप्लाई हो जाएगा तो 92 एम ई। तो मास ऑफ बी क्लियर है, यहां पर क्या हो जाएगा sir, minus mass of D, और यहां पर कितना माइनस 92 मास ऑफ इलेक्ट्रॉन, और फिर प्लस 92 मास ऑफ इलेक्ट्रॉन। इससे ये कट जाएगा, नो डाउट कट जाएगा। मतलब आप डेल्टा एम डायरेक्टली लिख पाओगे mass of A minus mass of B minus mass of D, लेकिन हरदम ये लिख पाओ ये जरूरी नहीं है, हरदम ये लिख पाओ ये जरूरी नहीं है। इस वजह से हमेशा बेसिक से चलना, हमेशा बेसिक से चलना। क्या है बेसिक सर? हम जो ये रिएक्टेंट में से प्रोडक्ट माइनस कर रहे हैं, इसमें हम न्यूक्लियस के मास की बात कर रहे हैं, ना कि एटम के मास की बात कर रहे हैं। अरे बोल समझ आया क्या? बोल समझ आया क्या? यस या नो में जवाब देंगे, यस या नो में जवाब देंगे। अगर समझ आया तो बोलेंगे भारत माता की जय।
बोल भैया, बोल भैया, समझ आया, समझ आया, फील आ रहा है कॉन्सेप्ट का और कंटेंट का, ये बहुत ज्यादा जरूरी है, ठीक है। चलो मित्र, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, very good, very good sir. अब देखो, अब क्या, अब तो हमको सब कुछ पता है, अब तो हमको सब कुछ पता है। क्या हो रहा भैया, क्या हो रहा हीरो? अच्छा ये एक्स्ट्रा स्लाइड आ गई, इसको डिलीट मारो फिर। हाँ अभी ठीक है। मास ऑफ ए देखो हमको गिवन है, मास ऑफ ए देखो हमको गिवन है, मास ऑफ बी देखो हमको गिवन है, मास ऑफ डी भी हमको गिवन है। ए का भी मास पता है, डी का भी मास पता है और सी का भी मास पता है, मतलब बी का भी मास पता है और डी का भी मास पता है। अब इन सब में वैल्यू रख देनी है, डेल्टा एम आ जाएगा, और डेल्टा एम आ जाएगा तो अगर हमको बाइंडिंग एनर्जी निकालनी है तो कितना हो जाएगा sir, delta M into nine thirty one point five, nine thirty one point five mega electron volt, 931.5 into mega electron, delta M into 931.5 mega electron volt. बोल बात समझ आ रही है क्या? बोल बात समझ आ रही है क्या? डेल्टा एम निकाल पाएगा बेटा? समझने वाली बात ये, पूरा मास डिफेक्ट मत लिखना, इतना ही है। इसका मास, मास ऑफ ए कितना है 238.05079, मास ऑफ बी कितना है 234.04363, मास ऑफ डी कितना है 4.00260। अरे क्लियर है, अरे क्लियर है क्या? सबका मास क्लियर हो रहा है? यस सर, सबका मास क्रिस्टल क्लियर हो रहा है, ठीक है। बोलो भैया, बोलो भैया, सबका मास क्रिस्टल क्लियर हो रहा है। अच्छा एक चीज हम यहाँ पे, एक चीज हम यहाँ पे थोड़ा सा गड़बड़ लिख दिए थे, इसको जरा ठीक कर लेना। ये अपने पास स्क्वायर है, यहां स्क्वायर नहीं लगाए थे, delta M into C square में सी का स्क्वायर नहीं लगाए थे, अदरवाइज सब ठीक है, अदरवाइज सब ठीक है। चलो इधर आ जाओ, अब चलो इधर आ जाओ भाई। अब देखो, अब एक और सवाल देखो, ये क्या कह रहा है, the mass of proton neutron, proton neutron and helium nucleus are respectively. अब देखो न्यूक्लियस का मास दे दिया, the binding energy of the helium is, homework है, binding energy of the helium is, आराम से कैलकुलेट करना, आराम से कैलकुलेट करना, कोई जल्दीबाजी नहीं है। ये सवाल देखो, कह रहा nucleus with mass number 242 and binding energy per nucleon is 7.6 mega electron volt, breaks into two fragments with each mass number 121। दोनों किसमें टूटा? दो एटम्स में टूटा, जिसमें दोनों का मास नंबर कितना है 121। If each fragment nucleus nucleus has binding energy per nucleon 8.1 mega electron volt, the total gain in binding energy is, the total gain in binding energy is, binding energy में टोटल कितना गेन हुआ सोचो। सुधांशु सर कहते हैं अच्छा बुड्ढे शेर जिंदा है सर, अरे अब बहुत बढ़िया, very good very good. Abhijit Waghmare, Tejas कह रहा है कि सर मोटिवेशन चाहिए, मोटिवेशन चाहिए। काहे का मोटिवेशन भाई? जनवरी में जेई अटेम्प्ट देना है, एक अच्छा कॉलेज चाहिए, मां बाप का नाम रोशन करना है, इतना सारा मोटिवेशन है, इतना सारा मोटिवेशन है, उसके बाद कह रहे हो कि एक्स्ट्रा मोटिवेशन चाहिए, पगले हो क्या?
अरे पगले हो क्या भाई, 385 लाइक्स पे रखा है, इसको 400 पहुंचाओ, इसको 400 पहुंचाओ। क्या जिम्मेदारी निभा रहे हो तुम लोग एक अच्छे नागरिक होने की? कुछ नहीं। एक अच्छा स्टूडेंट होने का तो कोई जिम्मेदारी नहीं निभा रहे हो तुम लोग। दादा आओ, ये सुना, देखो क्या कह रहा है, a nucleus with mass number 242 and binding energy per nucleon is 7.6। अरे भैया यहां देखो तो मान लो हम कह रहे हैं कि एक एक्स एटम है जिसमें 242 न्यूक्लियॉन्स है, ठीक है, और ये क्या बन रहा है, ये दो वाई बन रहा है जिसमें हर का बाइंड, जिसमें हर का मास कितना है 121, हर का मास कितना है सर 121। लो भैया हर का मास कितना है सर 121, इसका भी है सर, इसका भी 121 है। If each fragment nucleus has binding energy as 8.1 mega electron volt, तो सोचो बाइंडिंग एनर्जी, बाइंडिंग एनर्जी आपको क्या कहेगा, total gain in binding energy. तो binding energy of reactant side कितना है sir, 242 multiplied by 242 multiplied by 7.6 electron volt, 242 multiplied by 7.6 electron volt. अच्छा sir, binding energy of Y की बात करोगे तो ये कितना हो जाएगा सर, ये 121, मतलब या तो तुम कह लो 121 मल्टीप्लाइड बाई कितना 8.1 प्लस 121 मल्टीप्लाइड बाई 8.1, या तुम लिख लो भैया 121 मल्टीप्लाइड बाई 2 मल्टीप्लाइड बाई 8.1। अरे बोलो क्लियर, अरे बोलो क्लियर है क्या, अरे बोलो क्लियर है क्या? तो अगर तुम यहां से देखोगे तो क्या मिलेगा, 242 मल्टीप्लाइड बाई 8.1। तो कितना बाइंडिंग एनर्जी का गेन हुआ, कितना बाइंडिंग एनर्जी का गेन हुआ? बाइंडिंग एनर्जी का जो गेन हुआ है वो इस बाइंडिंग एनर्जी में से इस बाइंडिंग एनर्जी को माइनस कर दो तो कितना मिलेगा सर, 242 मल्टीप्लाइड बाई 8.1 में से 7.6 घटा दो तो 8.1 में से 7.6 घटा दो तो 8.1 में से 7.6 घटा दो, 11 में से 6 जाएगा तो कितना हो जाएगा सर 5, और 7 में से 7 जाएगा सर 0, कितना हो जाएगा sir 121 mega electron volt, 121 mega electron volt. अरे क्लियर है क्या? आंसर कितना हो जाएगा सर 121 मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट। आशिकी लड़ाता है क्लास में कौन है भैया? न्यूक्लियस से रेडियो एक्टिविटी के बहुत पूछे गए सवाल। हाँ भैया अमित लूनिया, लेकिन इस साल, इस साल अमित लूनिया कह रहे हैं सर आप यूपीएससी दिए हुए हो। नहीं भाई, हम खाली बस एक ही काम किए, जीवन भर फिजिक्स पढ़ाए हैं। जब से थोड़ा सा होश संभाले, जब से थोड़ा कदम चलने लायक हुआ है, तब से लेकर आज तक खाली फिजिक्स पढ़ा रहे हैं, इसके अलावा और कोई काम नहीं किए हैं मित्र। अरे समझ रहे हो क्या, अरे समझ रहे हो क्या? हाँ भैया चलो बहुत बढ़िया, 390 हो गया, 400 पहुंचाओ, 400। हाँ ओके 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 सर, अब बात करते हैं हम लोग थोड़ा सा ये कहानी स्टेबिलिटी ऑफ न्यूक्लियस कुछ नहीं। मैक्सवेल का एक न्यूक्लियस का डिसइंटीग्रेशन कर्व था। ये क्या था कि उसने एक स्लोप खींचा n बाई जेड का, जब n by z equals to one हो, ये अपने पास 45 डिग्री है। Number of protons, number of neutrons versus number of proton का ग्राफ ड्रॉ किया और उसने देखा कि जिसका रेशियो ऐसी न्यूक्लियॉन्स, ऐसे न्यूक्लियस जिनके न्यूक्लियॉन्स में नंबर ऑफ प्रोटॉन और नंबर ऑफ न्यूट्रॉन्स का, number of neutrons upon number of protons का रेशियो 1.6 है, वो स्टेबल है, वो स्टेबल है। जो इसके इधर लाई करते हैं ये बीटा नेगेटिव डीके शो करते हैं, जो इसके इधर लाई करते हैं वो बीटा पॉजिटिव डीके शो करते हैं। बस खत्म बात, अपने को कुछ पढ़ना नहीं है, बीटा नेगेटिव के बारे में कुछ नहीं पढ़ना, बीटा पॉजिटिव के बारे में कुछ नहीं पढ़ना, अल्फा बीटा गामा डीके कुछ नहीं पढ़ना है, ये सब कुछ भी हमारे सिलेबस में नहीं है। तो जो हमारे सिलेबस में नहीं है उस पर हम फालतू का किसी भी तरह से कोई भी टाइम वेस्ट करने वाले नहीं है। हमने कहा था कि छह बज के पच्चीस मिनट पर हमारा क्या शुरू हुआ था, छह घंटा पच्चीस मिनट पे हमारा न्यूक्लियाई शुरू हुआ था, सात घंटा पच्चीस मिनट पे हमारा पूरा न्यूक्लियाई खत्म हो गया। अरे बोलो बात समझ आ रही है क्या? सर मैं, सर मैं रौनक लूनिया हूं। अच्छा अमित लूनिया, हाँ भैया बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया बेटा। पेड़ उगाओ झाऊ मिलेगी एक एंड गुरुजी से फिजिक्स पढ़ोगे तो तुम्हारी ड्रीम कॉलेज मिलेगी। अरे बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, क्या बात है, क्या बात है, बहुत बढ़िया भैया। तुम लोग को बढ़िया अच्छा अच्छा कॉलेज मिल जाए, तुम जीवन में आगे बढ़ो, नाम रोशन करो, माँ बाप का अपना सबका नाम रोशन करो, खुश रहो, आगे बढ़ते रहो, और क्या चाहिए एक टीचर और क्या चाहता है, ठीक है। आशिकी कर रहा है सर आशीष क्लास में, किससे भैया? हाँ ये सब नहीं चलेगा, पढ़ाई करो। अच्छा तुम लोग एक ही स्कूल में हो क्या? चलो भाई आओ, बहुत बढ़िया भाई, बहुत बढ़िया, चलो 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 चलो। अब इसके बाद हमारे पास कहानी आ जाती है, हमारे अगले हिस्से की स्टोरी आ जाती है, और अगले हिस्से की स्टोरी है भैया हमारी। देखो भैया, देखो भैया, हमारा जो अगला स्टोरी है उसका नाम है सेमीकंडक्टर डिवाइसेस। देखो भैया न्यूक्लियाई हमारा पूरा खत्म हो गया है, इतने ही न्यूक्लियाई के सवाल है, इतने ही न्यूक्लियाई के क्वेश्चन प्रैक्टिस करने हैं। अब हमारे पास हमारी अगली कहानी आती है किसकी? अब हमारी अगली कहानी आती है किसकी आती है? हमारी अगली कहानी आती है न्यूक्लियस की, अरे इसकी सेमीकंडक्टर्स की। चलो भैया सेमीकंडक्टर्स, अब हमारा अगली आखिरी पार्ट है सेमीकंडक्टर्स, ठीक है। बहुत बढ़िया से पढ़ेंगे, लगभग डेढ़ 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 घंटे से दो घंटे चलेगा, ठीक है। और डेढ़ घंटे से दो घंटे पूरी एनर्जी के साथ, ईमानदारी के साथ बैठ जाओ, सेमीकंडक्टर से तुम्हारा एक से दो सवाल हंड्रेड परसेंट पक्का निकलवा देंगे, गारंटी है। अरे ठीक है। शशांक शेखर कह रहे हैं सर जी आप हो आशीष कुमार सर, ये खुद लड़ाता है इसलिए ब्लॉक हो जाता है। सुधांशु सर की क्लास में चार आईडी से, अरे बाप रे, अरे बदमाश, अरे बदमाश।
चलो भाई ठीक है, चलो ठीक है, कोई बात नहीं, पढ़ाई करते हैं बच्चों, छोड़ो ये सब, ये सब छोड़ो, पढ़ते हैं पढ़ते हैं पढ़ते हैं पढ़ते हैं भाई। इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन तो डिलीटेड है ना गुरुजी, कम्युनिकेशन डिलीटेड है, सेमीकंडक्टर्स नहीं डिलीटेड है बेटा। सेमीकंडक्टर्स का जितना पार्ट है वो सारा पार्ट आपको पढ़ाया समझाया बताया जाएगा। देखिए सेमीकंडक्टर्स क्या होते हैं, तो देखो हुआ क्या, सेमीकंडक्टर्स को हमको क्यों रोल में लाना पड़ा, पहले उसकी कहानी समझते हैं। सेमीकंडक्टर्स को रोल में लाने के पीछे क्या कारण था, क्यों हम सेमीकंडक्टर्स को भयंकर तरीके से रोल में लेके आए। तो सेमीकंडक्टर्स को रोल में लाने के पीछे कहा, छोड़ो सब, अब चलो अब ध्यान से फोकस करके ईमानदारी के साथ एक बार बोलेंगे भारत माता की जय, और ये लाइक्स को बढ़ाएंगे 400 और शुरू करेंगे अपना अगला कहानी पूरा सेमीकंडक्टर्स। ठीक है, ठीक है भाई, चलो आ जाओ। तब तक मैं एक केला खा लेता हूं, तब तक तुम लोग भारत माता की जय बोल लो। हाँ भाई जल्दी बोलो। चलो भाई, love you so much, love you too much. हाँ भैया हम अपनी एनर्जी ले लिए, अच्छा बस बहुत बढ़िया। अब चलो शुरू करते हैं, अब शुरू करते हैं पढ़ाई। अगले दो घंटे की, अगले दो घंटे डेढ़ घंटे का युद्ध फिर से शुरू करते हैं, पूरा सेमीकंडक्टर्स अच्छे से खत्म करते हैं, फील करते हैं और सवाल लगाते हैं और घर जाते हैं, यही अपना काम है। ठीक है, चलो हमको भी घर जाने की जल्दी है, तुम्हें भी घर जाने की जल्दी है, तो भैया ईमानदारी से पढ़ लो, हम सब पढ़ा के जाएंगे, बिना पढ़ाए नहीं जाएंगे, क्योंकि यही हमारा काम है, यही हमारा धर्म है, तो इस धर्म को तो हम पूरी तरह से निभा के जाएंगे। तो देखो भैया सेमीकंडक्टर्स का रोल क्यों आता है, अगर सेमीकंडक्टर्स की आप स्टोरी को समझो तो सेमीकंडक्टर्स को लाने के पीछे कारण था कंडक्टिविटी को इंप्रूव करना, कंडक्टिविटी को बढ़ाना और हीट लॉस को घटाना। कंडक्टिविटी को बढ़ाना और हीट लॉस को घटाना। सोचो आप लोगों ने देखा होगा कि पुराने जमाने में बॉर्डर वॉर्डर मूवी आती थी तो क्या होता था, एक बंदा अपनी पीठ पे बैटरी लिए होता था और उसमें एक फोन लगा होता था, और जब बात करनी होती थी, जब कहीं दूर हिल स्टेशन से जहां भी कहीं वो फंसे होते हैं अपने हिल स्टेशन पे कहीं अटके पटके होते हैं, तो वहां से अगर उनको अपने नीचे कमांडो से बात करनी होती है या नीचे अपनी हायर अथॉरिटी से बात करनी होती है तो फोन उठाते हैं और उसके बाद बात करते हैं। ठीक है, तो हुआ क्या था, उस समय हम ना कंडक्टर्स में डील करते थे। कंडक्टर्स के साथ बड़ी प्रॉब्लम ये थी कि कंडक्टर्स में ठीक है भैया इलेक्ट्रिसिटी आराम से कंडक्ट कर जा रही है, बट समस्या ये थी कि वहां पर इतना ज्यादा क्राउडिंग था इलेक्ट्रॉन्स का कि एनर्जी लॉस बहुत ज्यादा हो जाता था। तो हमने क्या सोचा, हमने क्या सोचा कुछ ऐसी चीज ढूंढते हैं, कुछ ऐसी चीज ढूंढते हैं जो बहुत एफिशिएंट हो, ठीक है, जिसमें एनर्जी लॉस कम हो। तो हमने उसके लिए ये बनाया सेमीकंडक्टर। सोचो आज के 15-16 साल पहले पीछे जाओ तो हमारे घरों में क्या होता था कि ये एलईडी बल्ब तब नहीं आए थे। तब हमारे 15-16 साल की बात मत करो, 20 साल की बात कर लो मोटा मोटा, जब हम लोग 10 11 12 साल के थे तो हमारे घरों में बल्ब हुआ करता था, 100 वाट का बल्ब हुआ करता था। तो 100 वाट का बल्ब लगाते थे, 100 वाट के बल्ब से रोशनी नहीं होती थी, हाँ, और होती भी थी तो बहुत गर्मी होती थी। क्यों? क्योंकि वो नाइक्रोम वायर का होता था, अपना बल्ब होता था और वो जलता था और वो बड़ा दिक्कत देता था। तो उसके बाद थोड़ा समय बीता, समय बीता और ट्रांजिशन आया, फिर ट्रांजिशन आया सेमीकंडक्टर्स का, और ऐसा ट्रांजिशन आया कि हमने एक 10 वाट का बल्ब लगा दिया। सीधे हमने एफिशिएंसी कितनी बढ़ा दी, सीधे हमने एफिशिएंसी बढ़ा दी 110%। अरे समझ रहे हो, 110% कह रहा हूं। 100 से हम लोग कहां तक आ गए, 100 से हम लोग 10 वाट के कंजम्पशन पे आ गए, मतलब कितना, 1/10 के कंजम्पशन पे आ गए। मतलब हमने अपनी एफिशिएंसी कितनी बढ़ा दी सर, हमने अपनी एफिशिएंसी, हमने अपनी एफिशिएंसी बढ़ाकर 800-900 गुना बढ़ा दी। अरे बात समझ रहे हो, जितनी रोशनी हमको 100 वाट के बल्ब से नहीं मिल रही थी उससे ज्यादा रोशनी हमको 10 वाट के एलईडी से मिलने लगी। अगर एलईडी का फुल फॉर्म पढ़ोगे तो होता है लाइट एमिटिंग डायोड, मतलब बहुत ज्यादा एफिशिएंट हो गया। पुराने समय पे सोचो जो कंप्यूटर आते थे उसमें बड़ी सी एक ऐसे पीछे स्क्रीन निकली होती थी, स्क्रीन के पीछे एक इतना बड़ा सा हिस्सा निकला होता था या टीवी में निकला होता था, तो वो होती थी अपनी कैथोड रे ट्यूब, जिससे हमारी स्क्रीन के ऊपर इल्यूमिनेशन होता था और हमको कोई ऑब्जेक्ट दिखाई देता था। तो हमने क्या किया, उसको धीरे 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 रिप्लेस किया और एक नई टेक्नोलॉजी लेकर आए जिसका नाम रखा एलईडी, लाइट एमिटिंग डायोड। पहले जो कंप्यूटर्स होते थे वो बहुत ज्यादा पावर खाते थे, तो फिर जब कंप्यूटर रिप्लेस होकर एलईडी बन गया तो एलईडी का पावर कंजम्पशन कम हो गया, 20 वाट से आपका काम हो जाता है। सोचो आप, आप, आपके, आपके लिए इलेक्ट्रॉनिक्स का सबसे बड़ा रिवोल्यूशन ये मोबाइल फोन है। ये मोबाइल फोन पूरा सेमीकंडक्टर से बना हुआ है। अगर ये कंडक्टर का बना होता ना तो इसको आज चार्ज करते एक घंटे के अंदर खत्म हो जाता, फिर पता चलता बैग में बैटरी लेके घूम रहे हैं, फोन चार्ज में एक तरफ से लगा हुआ है, दूसरी तरफ से काम कर रहा है। समझ रहे हो? Electronics are more efficient to deliver energy और to convert energy from one form to another form. हाँ, transistor sir first year engineering में पढ़ाते हैं ना, हाँ फर्स्ट ईयर इंजीनियरिंग में ट्रांजिस्टर पढ़ने को मिलेगा, कई सारे कॉलेजेस में पढ़ाते हैं, कई सारे कॉलेजेस में नहीं पढ़ाते, ठीक है। चलो तो देखो, जब हम सेमीकंडक्टर्स की बात करते हैं, कंडक्टिविटी की बात करते हैं, तो सेमीकंडक्टर्स का बेसिक प्रेफरेंस यही था कि ये कंडक्टिविटी को बढ़ा देते हैं। अब सवाल पैदा होता है कैसे, सवाल पैदा होता है कैसे, तो सेमीकंडक्टर्स की जब कहानी शुरू होती है तो सारा फोकस हमारा इसी के अराउंड रहेगा, इसी के अराउंड रहेगा कि सेमीकंडक्टर्स की कंडक्टिविटी कैसे बढ़ जाती है, ठीक है। बेसिक्स ऑफ सेमीकंडक्टर्स, तो देखो हुआ क्या, देखो जब हम बेसिक्स ऑफ सेमीकंडक्टर की बात करते हैं या सॉलिड्स की बात करते हैं तो सॉलिड्स में क्या होता है सर? सॉलिड्स में बेसिकली तीन कैटेगरीज हैं। पहले दो ही कैटेगरी हम जानते थे, जब से सेमीकंडक्टर्स आ गए तब से तीन कैटेगरी हो गई। एक कैटेगरी होती है कंडक्टर्स की, एक कैटेगरी होती है आपके पास इंसुलेटर्स की, और एक कैटेगरी होती है आपके पास सेमीकंडक्टर्स की। सुनना ध्यान से, सेमीकंडक्टर्स की। अब देखो है क्या, है क्या कि जो आपके कंडक्टर होते हैं ना, इनमें फ्री इलेक्ट्रॉन्स बहुत ज्यादा होते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, कोई समस्या वाली बात नहीं है। इंसुलेटर में होते ही नहीं है, इंसुलेटर में फ्री इलेक्ट्रॉन होते ही नहीं है, किसी तरह से इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट नहीं करता है। तो हमको, मुझे लगता है कि सेमीकंडक्टर और इंसुलेटर पे हमको बात करने की ज्यादा जरूरत है नहीं। बात आती है सेमीकंडक्टर की। सेमीकंडक्टर किसको कहते हैं सर? सेमीकंडक्टर कहते हैं फोर्टींथ ग्रुप एलिमेंट।
चौदहवें ग्रुप का जो पूरा एलिमेंट है ये सेमीकंडक्टर कहलाता है। चौदहवें ग्रुप का पूरा एलिमेंट क्या कहलाता है भैया? चौदहवें ग्रुप का पूरा एलिमेंट आपका सेमीकंडक्टर कहलाता है। ठीक है भाई, ईएम वेव सही कराएंगे भैया, इसमें सेमीकंडक्टर्स करा रहे हैं अभी। तो चौदहवां ग्रुप जो होता है वो पूरा सेमीकंडक्टर है। और ये चौदहवीं ग्रुप की खासियत क्या है? फोर्टीन्थ ग्रुप की खासियत है कि अगर आप बात कर रहे हो सिलिकॉन की, अगर आप बात कर रहे हो सिलिकॉन की, तो इसके आउटर ऑर्बिट में कितने इलेक्ट्रॉन हैं सर? इसके आउटर ऑर्बिट में चार इलेक्ट्रॉन है। अब ये क्या करता है, अपने पड़ोसी वाले सिलिकॉन के चार इलेक्ट्रॉन्स के साथ शेयरिंग कर लेता है। अरे क्लियर है, अपने चार पड़ोसी वाले सिलिकॉन्स के साथ शेयरिंग कर लेता है। और जब शेयरिंग करता है ना तो क्या होता है, ध्यान से सुनो, शेयरिंग करेगा, अगर ये अदर चार सिलिकॉन्स के साथ शेयरिंग करेगा तो ये बॉन्ड कैसा होगा सर? ये बॉन्ड कोवेलेंट होगा। कोवेलेंट होने से क्या होगा सर? इनकी स्ट्रेंथ अच्छी होती है। सबसे पहला फायदा कि अब हमारे पास एक ऐसे, एक ऐसे कंडक्टर हैं, ऐसे कंडक्टर हैं जिनका नाम सेमीकंडक्टर है। क्लियर है, उनको समझने की कोशिश करना, जिनके आउटर ऑर्बिट में कितने इलेक्ट्रॉन हैं, चार इलेक्ट्रॉन हैं, और ये पड़ोसी के चार से लेकर अपना ऑक्टेट कंप्लीट करते हैं और कोवेलेंट बॉन्ड बनाते हैं। अगर कोवेलेंट बॉन्डिंग हो रही है मतलब ये सॉलिड ठीक ठाक स्ट्रेंथ का सॉलिड होगा। ठीक है, तो सर ये कंडक्टिविटी कैसे कर देते हैं? इनके पास फ्री इलेक्ट्रॉन तो है ही नहीं, इनके पास फ्री इलेक्ट्रॉन तो है नहीं, तो हाँ बिल्कुल इनके पास कोई फ्री इलेक्ट्रॉन नहीं है। लेकिन खास बात क्या है, खास बात क्या है, एट रूम टेम्परेचर, ध्यान दीजिए, at room temperature, at room temperature अगर आपके पास सिलिकॉन है, अगर आपके पास सिलिकॉन है, समझो ये आपके पास सिलिकॉन है, ध्यान से देखना, बहुत अच्छे से समझना और बहुत अच्छे से समझ के इसको फील करके इसको आंसर करने की कोशिश करना, बहुत मजा आएगा। पूरा सेमीकंडक्टर बहुत ही तगड़ा पार्ट है, मतलब थोड़ा समझने वाला हिस्सा है। ये आपके पास पूरा सेमीकंडक्टर है, ये सिलिकॉन्स हैं, ये क्या कर रहे हैं सर, अपने चार पड़ोसियों से, अपने चार पड़ोसियों से शेयरिंग करके अपनी वैलेंसी को कंप्लीट कर रहे हैं और कोवेलेंट बॉन्ड बना रहे हैं, कोवेलेंट बॉन्ड बना रहे हैं। अच्छा सर, कोवेलेंट बॉन्ड बना रहे हैं, ओ my God very good, मतलब ये स्टेबल है सर, कोवेलेंट बॉन्ड बना रहे हैं मतलब ये स्टेबल है। आप सोचो इस सिलिकॉन के आउटर ऑर्बिट में कितना इलेक्ट्रॉन है सर, आउटर ऑर्बिट में चार, इसने पड़ोसी से कितने लिए चार, और इसने किया अपना ऑक्टेट कंप्लीट। लेकिन होता क्या है कि at room temperature, at room temperature, at room temperature, room temperature भी कुछ इलेक्ट्रॉन्स यहां से फ्री होके बाहर निकल जाएंगे और इस जगह को खाली कर देंगे। ध्यान से देखिएगा, इस जगह को खाली कर देंगे, यहां पर एक होल क्रिएट हो जाएगा, यहां से एक इलेक्ट्रॉन उड़ के बाहर चला जाएगा, ये फ्री इलेक्ट्रॉन हो जाएगा और यहां पर एक होल क्रिएट हो जाएगा। अगर आप इस सिलिकॉन में ऐसे इलेक्ट्रिक फील्ड लगा देंगे, इस सिलिकॉन में ऐसे इलेक्ट्रिक फील्ड लगा देंगे, यहां पर पॉजिटिव लगा देंगे, यहां पर नेगेटिव लगा देंगे, तो ये इलेक्ट्रॉन इधर की तरफ दौड़ जाएगा और ये इलेक्ट्रॉन थोड़ी सी इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट करेगा, बहुत कम इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट करेगा। अरे बात समझ आ रही है, ये thermally generated electron hole pair होते हैं। अरे बात समझ आ रही है, जैसे हम इनको एक्सटर्नल पोटेंशियल डिफरेंस देते हैं, एक इलेक्ट्रिक फील्ड सेट करते हैं, ये क्या करते हैं, it conducts, It conducts electricity, it conducts electricity in very less amount, it conducts electricity in very, in very less amount, बहुत कम अमाउंट में ये इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट कर देते हैं। अरे भाई साहब बहुत बढ़िया मास्टर था। हाँ बेटा, नेक्स्ट, नेक्स्ट रिक्वेस्ट तुम्हारी पूरी करी जाएगी, नेक्स्ट रिक्वेस्ट तुम्हारी पूरी करी जाएगी। देख रहे हो, गिर गए लोग, गिर गए लोग, जो लोग वादा किए थे वो लोग वादा करके मुकर गए। चलो कोई बात नहीं, जो लोग वादा करके मुकर जाते हैं वो जीवन में पीछे रह जाते हैं। तो ये जो फ्री इलेक्ट्रॉन्स है ये इधर से इधर चले गए, तो भैया ये इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट किए लेकिन बहुत कम अमाउंट में कंडक्ट किए। अब इतने कम अमाउंट में इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट किए तो इसका हम क्या फायदा उठा सकते थे? हमको तो अच्छा कंडक्टर चाहिए था ना जो ज्यादा इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट कर सके। तो हमारे दिमाग में एक ख्याल आया, क्या ख्याल आया? हमारे दिमाग में एक ख्याल आया कि भैया ये इलेक्ट्रॉन यहां से निकला तो यहां खाली जगह बना, अगर हम ऐसा कर दें कुछ कि एक तरफ हम ऐसे खूब सारे सिलिकॉन ले लें जिसमें खाली जगह बहुत ज्यादा हो, और एक तरफ हम ऐसे सिलिकॉन्स ले लें जिसमें खूब सारे फ्री इलेक्ट्रॉन्स ज्यादा हो, और उन दोनों को जोड़ दें तो कंडक्टिविटी को यूं धड़ल्ले से आगे बढ़ाया जा सकता है। ठीक है, तो हमने सोचा अब इस कंडक्टर को इंप्योर करते हैं। ठीक है, ये जो कंडक्टर है जो इस समय इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट कर रहा है इसका नाम है प्योर सेमीकंडक्टर, प्योर सेमीकंडक्टर। अरे क्लियर है? Yes sir. Sir impure semiconductor क्या होते हैं? तो इंप्योर सेमीकंडक्टर की बात करी जाए, अगर, अगर इंप्योर सेमीकंडक्टर की बात करी जाए तो देखो इंप्योर सेमीकंडक्टर में क्या होता है। अगर इंप्योर सेमीकंडक्टर की बात करोगे, समझो देखो इंप्योर सेमीकंडक्टर की बात करोगे तो इंप्योर सेमीकंडक्टर में क्या होगा कि भैया हमने जब कहा कि ये अपने पास 14 ग्रुप है, इसके आउटर ऑर्बिट में कितने इलेक्ट्रॉन्स है सर? 4। इसके पड़ोस में क्या है सर? इसके पड़ोस में थर्टींथ ग्रुप है। इसके आउटर ऑर्बिट में कितने इलेक्ट्रॉन है? 3। और इधर पड़ोस में कौन सा ग्रुप है सर? फिफ्टींथ ग्रुप है। तो इसके आउटर ऑर्बिट में कितने इलेक्ट्रॉन्स हैं? 5। इसके आउटर ऑर्बिट में कितने इलेक्ट्रॉन्स हैं सर? 5 इलेक्ट्रॉन्स हैं। अच्छा भैया इसके आउटर ऑर्बिट में कितने हैं सर? 3 है। इसमें एक इलेक्ट्रॉन्स की कमी है, इसमें एक इलेक्ट्रॉन्स ज्यादा है। मतलब इन दोनों को हम मिला के कुछ तो ऐसा कर सकते हैं जिधर इलेक्ट्रॉन्स की कमी है, जिधर आउटर ऑर्बिट में 3 इलेक्ट्रॉन्स है, मतलब कोवेलेंसी कंप्लीट करने के लिए इनको एक चाहिए, वो मिलेगा नहीं तो खाली जगह। और इधर क्या है, इधर आउटर ऑर्बिट में 4 है, मतलब ये कोवेलेंट तो बन जाएंगे लेकिन इनके पास एक फ्री इलेक्ट्रॉन हो जाएगा। तो अगर हम ऐसा कर दें, इस 14 ग्रुप में 15 ग्रुप डाल दें और इसी 14 ग्रुप में 13 ग्रुप डाल दें और इनका कुछ ऐसा मिक्सचर तैयार करें कि भैया हर इलेक्ट्रॉन को भागने के लिए खाली जगह हो। अरे बात समझ आ रही, खाली जगह में इलेक्ट्रॉन उठेगा, दूसरी खाली जगह में जाएगा, दूसरी खाली जगह में, तीसरी खाली जगह में, चौथी खाली जगह में। अब कितना इलेक्ट्रॉन जाएगा वो डिपेंड करेगा कि हमने इस 14वें ग्रुप के अंदर कितना फिफ्टींथ ग्रुप मिला है। मतलब अब हम नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स को कंट्रोल कर सकते हैं। अगर हम बात करें तो हम नंबर ऑफ होल्स को भी कंट्रोल कर सकते हैं कि कितना थर्टींथ ग्रुप का एलिमेंट हमने इस फोर्टींथ ग्रुप के साथ मिला है।
समझो क्या फायदा हुआ, जैसे ही हमारे दिमाग में सेमीकंडक्टर्स की बात आई, हमने प्योर सेमीकंडक्टर्स के बारे में सोचा, हमने कहा कि भैया ये तो thermally generated electron hole pair की वजह से अपने प्योर फॉर्म में इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट करेगा, जिसका वैल्यू बहुत कम होगा, जो हमारे लिए एकदम वर्थलेस है, एकदम यूजलेस है। ठीक है, जेपी पूनिया कह रहे हैं सर एक्सरे मेंस के सिलेबस में। अरे आप भाई अभी हम सिलेबस पढ़े हैं, अपनी आंखों के सामने नहीं है, हद है यार एकदम से, कुछ भी बकवास करते हो तुम लोग। चलो देखो, हाँ इधर ध्यान से सुनो, अब मुद्दे वाली बात करो। देखो भैया अब क्या है कि जब यहां तक कहानी आ रही थी तो हमने कहा कि भैया ये जो सेमीकंडक्टर से या कोई भी कंडक्टर होता है ये कैसे एनर्जी कंडक्ट करता है, ठीक है, कैसे इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट करता है, कैसे इलेक्ट्रॉन जो वो एनर्जी एक जगह से दूसरी जगह लेकर जाते हैं। 2024 ऋतिक राज टेंथ ए, सर मैं, सर मेरा नाम भी लिख दो, लास्ट तक आऊंगा। अरे क्या बात है, लास्ट तक रहूंगा, बहुत बढ़िया, वेरी गुड वेरी गुड, क्या बात है बच्चों, बहुत सही। चलो आ जाओ आ जाओ, आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। 398 likes, it must be 400, it must be 400। चलो भाई जल्दी से दो बढ़ाओ। भावना जी कह रही है हाय सर, बहुत बढ़िया बेटा, बहुत जल्दी जगह हो तुम। देखो ये देखो पापा आ गए, हाय भावना। हाँ मुझे लग रहा है ये पूनिया दिक्कत कर रहा है, बस पढ़ना वढ़ना नहीं चाहता है। चलो भाई ठीक है, यहां तक की कहानी अपने पास क्लियर है। तो अब हमारे पास दूसरी सिचुएशन आ जाती है जिनसे कभी कोई सवाल नहीं बनेगा, बट फिर भी जान लो। होता क्या है कि जब हम फॉर्मेशन ऑफ एनर्जी बैंड्स की बात करते हैं, एनर्जी बैंड्स की बात करते हैं, एनर्जी बैंड्स बनते कैसे हैं, बहुत ज्यादा इसके ऊपर ज्ञान देने का कोई खास मतलब है नहीं। आपने एटम्स पढ़ा होगा, ground state, first excited state, second excited state, third excited state, ठीक है। वो जो एनर्जी है वो एक एक एटम की है। अब जैसे खूब सारे एटम्स मिल जाते हैं तो क्या होता है, जब खूब सारे एटम्स मिल जाते हैं तो वो एनर्जी थोड़ा बहुत डिस्टर्ब हो जाती है, वो एनर्जी लेवल थोड़ा डिस्टर्ब हो जाता है। डिस्टर्ब होने की वजह से वहां पर थोड़ा लोअर एनर्जी और थोड़ा अपर एनर्जी का एक बैंड बन जाता है, जिसको वैलेंस बैंड कहा जाता है, और उसी एनर्जी बैंड्स को कंडक्शन बैंड भी कहा जाता है। कंडक्शन बैंड खाली जगह होती है जहां से इलेक्ट्रॉन एक्साइट होने के बाद जाता है और एनर्जी लेकर जाता है, ठीक है, मतलब इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट कराता है। तो जो हमारे पास कंडक्टर होते हैं उनका वैलेंस बैंड और कंडक्शन बैंड ओवरलैप्ड होता है, मतलब इलेक्ट्रॉन कभी कंडक्शन बैंड में जाता है, कभी वैलेंस बैंड में जाता है, ठीक है। तो यहां पर इलेक्ट्रिसिटी आराम से कंडक्ट हो जाती है। अगर इंसुलेटर की बात करें तो इंसुलेटर में कंडक्शन बैंड और वैलेंस बैंड के बीच में, वैलेंस बैंड और कंडक्शन बैंड के बीच में जो एनर्जी का गैप होता है वो ग्रेटर देन 3 इलेक्ट्रॉन वोल्ट होता है। जो इलेक्ट्रॉन कभी जंप ही नहीं कर सकता, अगर जंप ही नहीं कर सकता तो इसमें कभी भी इलेक्ट्रिसिटी दौड़ने वाली नहीं है। अच्छा, उसके बाद सिचुएशन आ जाती है आपके पास क्या, सेमीकंडक्टर्स की, कि ये जो कंडक्शन बैंड होता है ये लगभग 1 इलेक्ट्रॉन वोल्ट का होता है, जो इलेक्ट्रॉन यहां से यहां जंप कर जाता है। जब प्योर फॉर्म में होता है तो जो थर्मली जनरेटेड इलेक्ट्रॉन होते हैं वही यहां से यहां जा पाते हैं, तो बहुत कम अमाउंट में इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट हो पाती है। तो हम क्या करते हैं, हम अपने साथ इंप्योरिटीज ऐड करते हैं, अपने सेमीकंडक्टर में इंप्योरिटी ऐड करते हैं, जिसको हम अभी जानेंगे पी टाइप सेमीकंडक्टर और एन टाइप सेमीकंडक्टर के नाम से। और जब इंप्योरिटीज ऐड करते हैं तो ये जो एनर्जी गैप है ये कम हो जाता है, मतलब फिर आसानी से इलेक्ट्रॉन्स वैलेंस बैंड से कंडक्शन बैंड जाते हैं और करंट फ्लो कर जाती है, और बहुत एफिशिएंट अमाउंट में करंट फ्लो कर जाती है, ठीक है।
अरे भाई चले आगे बढ़े। हाँ भैया 2024 के सिलेबस में नहीं है तरुण यादव जी, 2024 के सिलेबस में नहीं है, 2023 के सिलेबस में था एक्सरेज, 2024 के सिलेबस में नहीं है, ठीक है। चलो आओ देखो, ओके सर, उसके बाद, उसके बाद हम कहानी पढ़ते हैं किसकी, इसके बाद हम कहानी पढ़ते हैं सेमीकंडक्टर्स की। तो सेमीकंडक्टर्स बेसिकली दो टाइप के होते हैं, एक आपके पास होता है इंट्रिंसिक सेमीकंडक्टर और एक होता है एक्सट्रिंसिक सेमीकंडक्टर। जो इंट्रिंसिक सेमीकंडक्टर होता है इसको प्योर सेमीकंडक्टर कहते हैं, और जो एक्सट्रिंसिक सेमीकंडक्टर है ये दो तरह का होता है, एक एन टाइप होता है, एक पी टाइप होता है। एन टाइप क्या फिफ्टींथ ग्रुप के होते हैं, और ये जो होते हैं ये पेंटावेलेंट इंप्योरिटीज होती है, इनके आउटर ऑर्बिट में पांच इलेक्ट्रॉन होते हैं। और जो पी टाइप होते हैं ये ट्राइवेलेंट इंप्योरिटीज, मतलब इनके आउटर ऑर्बिट में कितने इलेक्ट्रॉन है, इनके आउटर ऑर्बिट में तीन इलेक्ट्रॉन है। अब देखो होता क्या, जो पी टाइप होते हैं इसमें होल्स ज्यादा होते हैं, बहुत ज्यादा होते हैं, इलेक्ट्रॉन्स कम होते हैं। और भाई साहब जो एन टाइप है उसमें इलेक्ट्रॉन्स बहुत ज्यादा होते हैं और होल्स बहुत कम होते हैं। अब समझो क्या हुआ, अब जब हमारे पास आगे की कहानी आई, देखना, अब हमारे पास आगे की कहानी आई पी टाइप सेमीकंडक्टर और एन टाइप सेमीकंडक्टर को समझने की। तो हमने क्या किया, हमने कहा देखो ये हमारे पास सिलिकॉन है, सुनो ये हमारे पास सिलिकॉन है, इस सिलिकॉन के साथ हमने क्या कर दिया, पी टाइप की बात करें तो हमने एल्यूमिनियम जोड़ दिया। सोचो ये सिलिकॉन के साथ हमने क्या कर दिया, इस सिलिकॉन के साथ हमने एल्यूमिनियम जोड़ दिया। तो देखो हुआ क्या, सिलिकॉन के आउटर ऑर्बिट में कितने इलेक्ट्रॉन सर, चार। ये अपने पड़ोसी से पेयर करके अपनी कोवेलेंसी कंप्लीट कर लेगा, अपने पड़ोसी से शेयरिंग करके अपनी कोवेलेंसी कंप्लीट कर लेगा। लेकिन जब बात एल्यूमिनियम की करोगे तो ये ट्राइवेलेंट इंप्योरिटी है, ये थर्टींथ ग्रुप का एलिमेंट है, इसके आउटर ऑर्बिट में कितने इलेक्ट्रॉन्स होते हैं सर, इसके आउटर ऑर्बिट में भैया एल्यूमिनियम के आउटर ऑर्बिट में बेटा जी केवल तीन इलेक्ट्रॉन होता है, ठीक है। अभी तक आपके साथ हैं गुरुजी, बहुत बढ़िया, very good very good. Logic gates कराओगे ना इसके बाद? हाँ बेटा कराएंगे, सिखाएंगे तभी जाएंगे, चिंता मत करो, सब पढ़ाएंगे। तो देखो हुआ क्या कि जब ये सिलिकॉन की बात आई, जब हमारे पास इस सिलिकॉन की बात आई मित्र, तो देखो क्या हुआ, इस सिलिकॉन के साथ जब हमने एल्यूमिनियम की डोपिंग करी ना, तो हमको क्या पता चला, हमको पता चला कि एल्यूमिनियम एक खाली जगह है, और ये तीन इलेक्ट्रॉन सिलिकॉन के साथ मिलके क्या कर लिया, इसका तीन इलेक्ट्रॉन शेयर करके अपनी कोवेलेंसी कंप्लीट कर रहा है, ठीक है। अब जब हम इसके पास, अब जब हम इसके पास यहां पे इलेक्ट्रिक फील्ड लगाएंगे, यहां पर पॉजिटिव साइड यहां पर नेगेटिव साइड लगाएंगे, कोई फायदा होगा क्या, कोई फायदा होगा क्या? हमने देखा कि भैया कोनो इंप्रूवमेंट ही नहीं हुआ, हमने देखा कि कंडक्टिविटी में कोई इंप्रूवमेंट ही नहीं हुआ, थोड़ी बहुत बढ़ गई, खाली जगह मिल गई, मतलब जो थर्मली जनरेटेड फ्री इलेक्ट्रॉन्स थे उनके लिए थोड़ी एक्स्ट्रा जगह बन गई, और एक्स्ट्रा जगह बन गई तो भैया थोड़ा बहुत करंट इसमें एक्स्ट्रा बढ़ा, बहुत कम बढ़ा, जिसका जो हम चाहते थे, जो हम आउटपुट चाहते थे, उस आउटपुट के रिगार्डिंग हमको कुछ नहीं मिला इससे, ठीक है। फिर हमने सोचा अच्छा एक काम करते हैं, एन टाइप बनाते हैं। एन टाइप बनाते हैं मतलब क्या, सिलिकॉन लेते हैं, और इसमें क्या करते हैं सर, इसमें फास्फोरस डाल देते हैं, सिलिकॉन लेते हैं, इसमें फास्फोरस डाल देते हैं। फास्फोरस क्या होता है सर, पेंटावेलेंट ग्रुप का होता है। पेंटावेलेंट ग्रुप का होता है सर, इसके आउटर ऑर्बिट में कितने इलेक्ट्रॉन्स होते हैं सर, पाँच इलेक्ट्रॉन्स होते हैं। पाँच इलेक्ट्रॉन हो गया तो क्या होगा सर, पाँच इलेक्ट्रॉन होगा तो क्या होगा सर, सोचो, एक इलेक्ट्रॉन फ्री इलेक्ट्रॉन होगा, एक इलेक्ट्रॉन फ्री इलेक्ट्रॉन होगा। अब समझो ध्यान से देखना, एक इलेक्ट्रॉन क्या होगा सर, एक इलेक्ट्रॉन हमारे पास फ्री इलेक्ट्रॉन होगा। जब एक इलेक्ट्रॉन हमारे पास फ्री इलेक्ट्रॉन होगा तो उससे हमको कोई फायदा मिलेगा क्या? अब हम इसको एक्सपोज कर दें एक, एक इलेक्ट्रिक फील्ड में, तो इस फास्फोरस के चार इलेक्ट्रॉन्स ने इस सिलिकॉन के साथ शेयर करके अपनी कोवेलेंसी तो कंप्लीट कर ली, लेकिन इस फास्फोरस का जो एक इलेक्ट्रॉन फ्री था वो इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट कराने के लिए भागा, जैसे हमने एक इलेक्ट्रिक फील्ड यहां पर सेट करी। तो सोचो क्या हुआ, क्या यहां पर कंडक्टिविटी बढ़ जानी चाहिए थी? क्या यहां पर कंडक्टिविटी बढ़ जानी चाहिए थी? हाँ बहुत आसान होता है लॉजिक गेट, सिखा दूँगा सिखा दूँगा, चलो आ जाओ। हाँ बहुत बढ़िया, आ गए सब, जाग गए एकदम, बहुत सही, बहुत बढ़िया बच्चों, चलो वेरी गुड। बताओ क्या कंडक्टिविटी बढ़ जानी चाहिए थी? हाँ बढ़ जानी चाहिए थी सर। क्या हुआ सर, यहां पे एक एक फ्री इलेक्ट्रॉन बढ़ रहा है, अगर फ्री इलेक्ट्रॉन बढ़ रहा है तो कंडक्टिविटी बढ़ जानी चाहिए थी, और कंडक्टिविटी बढ़ी भी, कंडक्टिविटी बढ़ी भी, लेकिन जिस आउटपुट का रिक्वायरमेंट हमको था वैसा तो नहीं हुआ ना। अरे भाई ये तो भाई फ्री इलेक्ट्रॉन से इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट हो रही है, तो ये फ्री इलेक्ट्रॉन तो हमारे पास कंडक्टर में भी थे, ऐसा क्या फायदा हो जाता हमसे कि जो हम इसको यूज करते भैया? तो हमने कहा नहीं भैया, केवल पी टाइप और केवल एन टाइप ऐसे यूज करने लायक नहीं है। हम क्या करें, इन दोनों को जोड़ के एक जंक्शन बनाए जिसका नाम रखा पीएन जंक्शन। कितने लोग सुने हैं पीएन जंक्शन का नाम? कितने लोग सुने हैं पीएन जंक्शन का नाम? ईमानदारी से बताइएगा। उसके पास तो अच्छा लोन पेयर भी होता है देने के लिए। पता नहीं भाई, केमिस्ट्री इतना नहीं जानते हम, केमिस्ट्री इतना नहीं जानते हम, बस इतना जानते हैं phosphorus pentavalent impurity outer orbit में पांच है। अरे मेटल्स यूज करोगे ना यार, नाइट्रोजन मेटल है क्या? गैसियस फॉर्म में होता है ना यार, ठीक है। हाँ अनुज दीक्षित कह रहे भारत माता की जय भैया, भारत माता की जय, भारत माता की जय, भारत माता की जय। चलो आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ, पढ़ते हैं। तो अब देखो अब क्या हुआ, जब हमने पी टाइप और एन टाइप पढ़ लिया और हमने देखा कि इस पी टाइप और एन टाइप से तो कोनो फायदा नहीं है, तो हमने क्या पढ़ा, हमने पढ़ा पीएन जंक्शन। पीएन जंक्शन क्या हुआ, पीएन जंक्शन क्या हुआ, हमने एक ऐसे सेमीकंडक्टर लिया, समझो एक ऐसे सिलिकॉन लिया, इस सिलिकॉन को हमने क्रिटिकल टेंपरेचर के ऊपर हीट किया और इसके आधे हिस्से को, इसके आधे हिस्से को हमने क्या कर दिया, इसमें हमने फोर्टीन, थर्टींथ ग्रुप ऐड कर दिया। ये हमारे पास सिलिकॉन था, इसमें हमने जब थर्टींथ ग्रुप ऐड किया तो हमारे पास यहां पर क्या क्रिएट हो गया, थर्टींथ ग्रुप ऐड किया तो यहां पर हमारे पास खूब सारे खाली होल्स बन गए। देखना, खूब सारे खाली होल्स बन गए। और यहां पर क्या किया, इधर वाले साइड पे हमने फिफ्टींथ ग्रुप डाल दिया। जब इधर वाले साइड पे हमने फिफ्टींथ ग्रुप डाला तो यहां पर क्या हो गया, यहां पर खूब सारे इलेक्ट्रॉन्स हो गए।
ध्यान से सुनना, यहां पर हमारे पास खूब सारे फ्री इलेक्ट्रॉन्स हो गए, खूब सारे फ्री इलेक्ट्रॉन्स हो गए। अच्छा ये बताओ, चलो एक सवाल मैं पूछता हूं, एक सवाल मैं पूछता हूं, एक सवाल मैं पूछता हूं, बहुत ध्यान से सुनना। इधर खूब सारे होल्स हो गए, इधर खूब सारे होल्स हो गए, ये अपने पास कौन सा साइड हो गया सर? ये हमारे पास पी साइड हो गया। और ये हमारे पास कौन सा साइड हो गया? ये हमारे पास एन साइड हो गया। अच्छा ये बताओ, ये बताओ, इधर हमारे पास पी साइड हो गया, इधर हमारे पास एन साइड हो गया, तो मैं अगर तुमसे कहूं P side is positively charge, P side is positively charged and N side is negatively charged, बताओ ट्रू और false? N side is negative charged, बताओ ट्रू और फॉल्स, बताओ ट्रू और फॉल्स, यस या नो में जवाब देंगे। मैं कह रहा हूं कि P type, P side is positive charged, N side is negative charge. बोलो बात समझ आ रही है क्या? बोलो ये ट्रू है कि फॉल्स है? देखते हैं कौन बता पाता है। बोलो ये ट्रू है कि फॉल्स है? बोल बेटा, बोल बेटा, ये ट्रू है कि फॉल्स है? बोलो ये ट्रू है कि फॉल्स है? सर, सर पूरी तरह से गलत है, सर पूरी तरह से गलत है। ये गड़बड़ बिल्कुल भी मत सोचिएगा कि यहां होल्स है मतलब इधर हमारे पास क्या है, इधर हमारे पास पॉजिटिव चार्ज है, इधर हमारे पास नेगेटिव चार्ज है। ये भी न्यूट्रल है, ये भी न्यूट्रल है। यहां पर फ्री इलेक्ट्रॉन्स ज्यादा है, यहां पर फ्री इलेक्ट्रॉन्स की कमी है। अरे बोलो क्लियर है? अरे बोलो क्लियर है? अरे बोलो क्लियर है? जितने लोग ट्रू बोल रहे हैं थोड़ा अपना दिमाग खोल लेंगे। अरे भाई तुम थर्टींथ ग्रुप का एटम डाल रहे हो, एटम चार्ज थोड़ी है यार, उसके पास एक इलेक्ट्रॉन की कमी है। कमी होने का मतलब ये थोड़ी है, अरे इसका मतलब ये थोड़ी है कि वो नेगेटिवली चार्ज है, उसको ऑक्टेट कंप्लीट करने के लिए एक इलेक्ट्रॉन की कमी है। उसके पास जितने प्रोटॉन है उतने इलेक्ट्रॉन है, न्यूट्रल एटम है, और इसके पास एक्स्ट्रा एक इलेक्ट्रॉन है, इसका मतलब ये नहीं है कि वो नेगेटिवली चार्ज है, मतलब उसके पास ऑक्टेट कंप्लीट करने के बाद एक इलेक्ट्रॉन बच रहा है। ठीक है जादू, हम्म, चल भाई आ जाओ, बहुत बढ़िया। समझो हुआ क्या, जब हम इनको, जब हम इनको नॉर्मल रूम टेम्परेचर पर लेकर आए, क्रिटिकल टेम्परेचर पर हीट किया, पीएन जंक्शन ऐसे बनाया, जब इसको हमने ऐसे छोड़ा ना, तो जैसे इसको छोड़ा तुरंत जानते हो क्या हुआ, तुरंत जानते हो क्या हुआ, यहां से इलेक्ट्रॉन उठा और इस होल के साथ रिकंबाइन हो गया। जैसे हमने इसको छोड़ा तुरंत ये इलेक्ट्रॉन इस होल के साथ रिकंबाइन होना शुरू हो गया। क्यों होना शुरू हो गया? क्योंकि सर ये फ्री इलेक्ट्रॉन है, मतलब इसके पास एनर्जी थोड़ी ज्यादा है और इसके पड़ोस में लोअर एनर्जी लेवल के लिए जगह खाली है। तो अब सोचो जब ये इलेक्ट्रॉन उठकर यहां चला आएगा तो इसके पास, ये तो न्यूट्रल था, ये तो न्यूट्रल था, लेकिन इसको एक एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन मिल गया। तो जब इसको एक एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन मिल गया तो ये कैसा चार्ज हो गया, नेगेटिव। और जिस एटम से ये इलेक्ट्रॉन निकल के यहां गया, इस एटम के लिए कैसा चार्ज बना गया सर, पॉजिटिव। अरे सर क्या बात है सर, अगर आपको ये फॉर्मेशन समझ आ रहा है तो मैं कहूं कि ये वाला हिस्सा जो होगा पॉजिटिव, ये वाला हिस्सा नेगेटिव। सोचो क्या ऐसी सिचुएशन बन जाएगी, क्या ऐसी सिचुएशन बन जाएगी? बोलो बोलो, बात समझ आ रही है क्या? इधर वाला हिस्सा पॉजिटिव, इधर वाला हिस्सा नेगेटिव, इधर वाला हिस्सा पॉजिटिव और इधर वाला हिस्सा नेगेटिव, ये पॉजिटिव, ये नेगेटिव, ये पॉजिटिव, ये नेगेटिव। अरे बोलो समझ आ रहा है? अब फिर क्या होगा, अब फिर क्या होगा? देखो इनके बीच में इलेक्ट्रिक फील्ड सेट हो जाएगी। अभी अब क्या होगा कि अब ये पॉजिटिव चार्ज है, यहां पे अपने पास इलेक्ट्रॉन है, ये न्यूट्रल, ये न्यूट्रल एटम का इलेक्ट्रॉन। अगर इसके पास इतनी एनर्जी रही कि वो इस वाले से रिकंबाइन हो पाया, मतलब उछल के इसको पार कर पाया, अरे बात समझ आ रही है, पार कर पाएगा। सोचो कैसे, इसके अंदर जब यहां पे पॉजिटिव चार्ज बना, यहां पे नेगेटिव आयन बना, ये पॉजिटिव आयन है, ये नेगेटिव आयन है, इसके अंदर एक इलेक्ट्रिक फील्ड सेट हो गई। अगर इनके पास, इन इलेक्ट्रॉन्स के पास इतनी एनर्जी है, अगर इन इलेक्ट्रॉन्स के पास इतनी एनर्जी है कि वो इस इलेक्ट्रिक फील्ड को पेनिट्रेट करके यहां आ जाए, तो यहां पे कैसा बन जाएगा सर, नेगेटिव चार्ज। ये वाला हिस्सा पूरा कैसा चार्ज हो जाएगा सर, ये वाला हिस्सा पूरा नेगेटिव चार्ज हो जाएगा। एक और लेयर बन जाएगी नेगेटिव चार्ज की, एक और लेयर यहां पे किसकी बन जाएगी सर, एक और लेयर यहां पे नेगेटिव चार्जेस की बन जाएगी। और फिर इस साइड एक और लेयर किसकी बन जाएगी सर, एक और लेयर पॉजिटिव चार्जेस की बन जाएगी। ध्यान से सुनना, एक और लेयर किसकी बन जाएगी सर, एक और लेयर पॉजिटिव चार्जेस की बन जाएगी। अरे बोलो समझ आ रहा है क्या? अब बताओ इसके अंदर की इलेक्ट्रिक फील्ड बढ़ जाएगी कि घट जाएगी? बताओ इसके अंदर की इलेक्ट्रिक फील्ड बढ़ जाएगी कि घट जाएगी? यस या नो में आंसर करना। बोलो इसके अंदर की इलेक्ट्रिक फील्ड बढ़ जाएगी कि घट जाएगी? अरे बताओ जल्दी बताओ, आंसर बताओ, इसके अंदर की इलेक्ट्रिक फील्ड बढ़ जाएगी कि घट जाएगी? सर चार्जेस बढ़ गए तो इलेक्ट्रिक फील्ड भी बढ़ जाएगी। अब इलेक्ट्रिक फील्ड इतनी बढ़ गई कि ये इलेक्ट्रॉन इन इलेक्ट्रिक फील्ड को पार करके यहां नहीं पहुंच पा रहा है। अगर नहीं पहुंच पा रहा है तो रिकॉम्बिनेशन रुक गया है। अरे बात समझ आ रही है? इसको हम कहते हैं, इस प्रोसेस को, इस फॉर्मेशन को हम कहते हैं formation of, formation of depletion region, formation of depletion, depletion region. अरे बोलो बात समझ आ रही है क्या? क्या कहते हैं भैया इसको? कहते हैं फॉर्मेशन ऑफ डिप्लीशन रीजन। अगर समझ आ रहा है तो कमेंट बॉक्स में बोलो भैया भारत माता की जय। बोल भाई, बोल भाई, क्या फॉर्मेशन ऑफ डिप्लीशन रीजन की स्टोरी क्लियर हो रही है? यहां वाले फ्री इलेक्ट्रॉन्स के लिए खाली जगह थी, भागने लगे। जब यहां से इलेक्ट्रॉन भाग गया तो ये पॉजिटिव चार्ज हो गया पूरा एरिया, क्योंकि इलेक्ट्रॉन की कमी हो गई। पहले न्यूट्रल था, इलेक्ट्रॉन निकल के यहां आया और यहां पर खाली जगह थी, फिर भी ये न्यूट्रल थे, लेकिन खाली जगह थी इलेक्ट्रॉन के लिए, तो वहां पहुंच गया, तो वो क्या बन गया सर, वो नेगेटिव आयन बन गया, क्योंकि उसके पास एक एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन आ गया। सत्यम राय कह रहे हैं नाम लो प्लीज, बिग फैन। अरे भाई बहुत बढ़िया, you are most welcome. जय बोलो जय भारत माता की जय। अरे बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया भाई। चलो बच्चों बहुत बढ़िया, आ जाओ। देखो ये अपने पास हो गया formation of PN junction and formation of depletion region. अब यहां पर क्या बनेगा सर, ये डिप्लीशन रीजन एक छोटा सा बैरियर पोटेंशियल क्रिएट करता है, वीबी, क्योंकि भैया इलेक्ट्रिक फील्ड आ रही है, इलेक्ट्रिक फील्ड आ रही है, travels from higher potential to lower potential, this one will be at higher potential, this one will be at lower potential. Electric field, electric field कहां आती है सर? इलेक्ट्रिक फील्ड के डिप्लीशन रीजन में, डिप्लीशन रीजन में होने से होने से पोटेंशियल डिफरेंस क्रिएट होता है, पोटेंशियल डिफरेंस क्रिएट होता है। और इस पोटेंशियल डिफरेंस का नाम क्या है? We knows and we know it, and we know it as, and we know it as barrier, as barrier potential. इसको हम किस नाम से जानते हैं सर? इसको हम बैरियर पोटेंशियल के नाम से जानते हैं, जो किसका पोटेंशियल बताता है? जो डिप्लीशन रीजन का पोटेंशियल बनाता है। अभिजीत वाघमरे कह रहे हैं सर नींद आ रहा था, है आ रहा है कि आ रहा था? अगर आ रहा था तो ठीक है, आ रहा है तो मुंह धो लो पानी से, नींद गायब हो जाएगी। अरे ठीक है, चलो बहुत बढ़िया, आ जाओ आ जाओ आ जाओ बच्चों, आ जाओ आ जाओ, बहुत अच्छा, वेरी गुड। अब देखो, अब जब पीएन जंक्शन डायोड का फॉर्मेशन हो गया तो अब पीएन जंक्शन में एक स्टोरी आएगी जिसको हम कहेंगे फॉरवर्ड बाइस। फॉरवर्ड बाइस क्या होता है? फॉरवर्ड बाइस क्या होता है समझना। अगर मान लो हम कहें कि ये हमारा पीएन जंक्शन है, ये हमारा मिड वाला सेगमेंट है। अब ध्यान से सुनो, इधर वाले हिस्से पर कैसा चार्ज बना हुआ है सर? इधर वाले हिस्से पर पॉजिटिव चार्ज बना हुआ है। अच्छा सर, सॉरी, इधर वाले हिस्से पर नेगेटिव चार्ज बना हुआ है, इधर वाले हिस्से पर सर नेगेटिव चार्ज बना हुआ है। देखना अभी बोर्ड थोड़ा धीरे धीरे समय के साथ ये बोर्ड बेचारा स्लो हो रहा है। इस वाले हिस्से पर नेगेटिव चार्ज बना हुआ है और इधर वाले हिस्से पर कौन सा चार्ज बना हुआ है सर? इधर वाले हिस्से पर पॉजिटिव चार्ज बना हुआ है। अब देखना, अब देखना भैया, आराम से समझना, बहुत परफेक्ट तरीके से समझने की कोशिश करना, मस्त समझ आएगा पूरा कॉन्सेप्ट, ठीक है। ये हमारी गारंटी है आपसे, ये आपको बहुत अच्छे से समझ आएगा। ये वो रीजन है जिसको हमने क्या नाम दिया है? डिप्लीशन रीजन, ठीक है भाई। ये वो रीजन है जिसको हमने नाम दिया है डिप्लीशन रीजन। अरे सर, अरे सर इधर क्या है सर? इधर हमारे पास सर, इधर हमारे पास होल्स है, होल्स मतलब खाली जगह, ठीक है, कहीं एच लिखा होता है, कहीं ऐसे होल्स बने होते हैं, ठीक है। इधर हमारे पास क्या है सर? इधर हमारे पास इलेक्ट्रॉन्स हैं, एक्सेस इलेक्ट्रॉन्स, मतलब यहां पे हमारे पास इलेक्ट्रॉन्स की क्वांटिटी ज्यादा है, पेंटावेलेंट इंप्योरिटीज है, पेंटावेलेंट इंप्योरिटीज है, तो इधर फ्री इलेक्ट्रॉन सर है, इधर फ्री इलेक्ट्रॉन्स है सर। अब सोचो, अगर मैं, अगर मैं कहूं, अगर मैं कहूं कि मैंने इधर वाली साइड को बैटरी का पॉजिटिव दे दिया और इधर वाली साइड को बैटरी का नेगेटिव दे दिया, मतलब पी टाइप को मैंने किससे जोड़ दिया? पॉजिटिव से, और एन, एन, एन टाइप को कैसे जोड़ दिया सर? नेगेटिव से। अब ध्यान से देखो, यहां पर हमारे पास एक बैरियर पोटेंशियल है जो किसकी वजह से आ रहा है? जो इस इलेक्ट्रिक फील्ड की वजह से आ रहा है। अब यहां पर पॉजिटिव है, यहां पर नेगेटिव है, तो एक हमारे पास एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड आएगी इस पोटेंशियल डिफरेंस की वजह से, ये हमारे पास ई एक्सटर्नल आएगा। ऑब्वियस सी बात है कि मेरा ये ई एक्सटर्नल इस ई से ज्यादा होगा, तो ये क्या करेगा? इस ई के इफेक्ट को घटाएगा, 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 घटाएगा। तो जैसे जैसे मैं ये वोल्टेज बढ़ाऊंगा, ध्यान से सुनना, जैसे जैसे मैं वोल्टेज बढ़ाऊंगा मेरी एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड जो पोटेंशियल डिफरेंस की वजह से आ रही है ये बढ़े, ये, ये बढ़ेगी, तो जो मेरी बैरियर पोटेंशियल वाली इलेक्ट्रिक फील्ड है ये घटेगी।
ये घटेगी तो इसका मतलब क्या है, मेरा बैरियर पोटेंशियल घटेगा। इसका मतलब क्या है, मेरा डिप्लीशन रीजन जो है, मेरा डिप्लीशन रीजन जो है, ये डिप्लीशन रीजन जो है, ये ये भी घटेगा। एक समय ऐसा आएगा ये डिप्लीशन रीजन घटना शुरू हो जाएगा, घटना शुरू हो जाएगा, घटना शुरू हो जाएगा। एक समय ऐसा आएगा कि पूरा डिप्लीशन रीजन कोलैप्स कर जाएगा। अरे बात समझ आ रही है? एक समय ऐसा आएगा कि depletion region, depletion region reduced to, reduced to zero. और जैसे ही डिप्लीशन रीजन जीरो पर रिड्यूस हो जाएगा, जैसे ही डिप्लीशन रीजन जीरो पर रिड्यूस हो जाएगा, सोचो कैसे रिड्यूस होगा। यहां फ्री इलेक्ट्रॉन्स इसके साथ कंबाइन हुए थे, ध्यान से देखना, ये फ्री इलेक्ट्रॉन्स इसके साथ कंबाइन हुए थे। अब ये क्या करेगा, ये इलेक्ट्रिक फील्ड क्या करेगी, इनको उखाड़ लेगी यहां से, इन इलेक्ट्रॉन्स को उखाड़ लेगी। देखो electric field, external electric field इधर है ना, ये एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड क्या करेगी, जो इलेक्ट्रॉन यहां रिकंबाइन हुआ था ना, इनको यहां से उठा लेगी। अरे न्यू, ये जो आयनाइज हुए थे इनको यहां से उठा लेगी और इन इलेक्ट्रॉन्स को यहां भर देगी। अरे क्लैरिटी है? तो जहां यहां इलेक्ट्रॉन्स की कमी थी ये न्यूट्रल हो गया, यहां जहां इलेक्ट्रॉन्स बढ़ गए थे इनसे इलेक्ट्रॉन्स इस इलेक्ट्रिक फील्ड ने निकाल दिया, तो ये भी क्या हो गया सर, न्यूट्रल हो गया। तो धीरे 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 हमारा डिप्लीशन रीजन पूरी तरह से कोलैप्स हो जाएगा। बोल बात समझ आई क्या? बहुत क्लियर क्लैरिटी के साथ डिप्लीशन रीजन का फॉरवर्ड बाइस रिवर्स बाइस का पूरा कॉन्सेप्ट समझा रहा हूं। अरे बात समझ आ रही? वाह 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 वाह, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया, आपके साथ हूं अभी तक सर जी, मैं वादा किया था। अरे बहुत बढ़िया यार, क्या बात है बच्चों, बहुत सही। इस वादे का फायदा भी उठा के जाना, तब जाके मजा आएगा, नहीं तो ऐसे तो मजा थोड़ी आने वाला है। ठीक है चलो आ जाओ। ट्रांजिस्टर करें या छोड़ दें? अरे छोड़ दो भाई, ट्रांजिस्टर कहां करोगे जब सिलेबस में नहीं है तो बिना मतलब कहां एफर्ट डालोगे भैया। तो हमारा जो डिप्लीशन रीजन होगा वो रिड्यूस्ड टू जीरो, तो उसके बाद क्या होगा, उसके बाद क्या होगा, रिड्यूस टू जीरो। अब क्या होगा, करंट, करंट इंक्रीजेस इंस्टेंटेनियसली। अरे क्लियर है? इसके बाद जैसे ही डिप्लीशन रीजन, जैसे ही डिप्लीशन रीजन खत्म होगा, करंट इंस्टेंटेनियसली, इंस्टेंटेनियसली बढ़ जाएगी। अरे भाई साहब, तो हमने जब फॉरवर्ड बाइस का current versus voltage diagram draw किया, देखो फॉरवर्ड बाइस का आईवी कर्व ड्रॉ किया, आई वर्सेस we का ग्राफ ड्रॉ किया, तो जैसे जैसे मैं वोल्टेज बढ़ा रहा था, कौन सा वोल्टेज, ये जो अप्लाइड वोल्टेज था, जैसे जैसे मैं अप्लाइड वोल्टेज बढ़ा रहा था डिप्लीशन रीजन कम हो रहा था और मेरी करंट धीरे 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 बढ़ रही थी। और एक समय ऐसा आया, एक समय ऐसा आया जिसके बाद मेरी करंट अचानक से बढ़ गई। ये जो मेरी करंट है ये मिली एम्पियर्स में और ये मेरा वोल्टेज है। अरे जब मेरी करंट अचानक से बढ़ गई तो जिस वोल्टेज पर, जिस वोल्टेज पर मेरी करंट अचानक से बढ़ गई इसको बोला जाता है नी वोल्टेज। क्या बोला जाता है भैया? इसको बोला जाता है नी वोल्टेज, घुटने वाला वोल्टेज। अरे बात समझ आ रही है? ये हमारे पास क्या कहलाता है? ये हमारे पास नी वोल्टेज कहलाता है, जिस वोल्टेज के बाद बैरियर पोटेंशियल पूरी तरह से खत्म हो जाता है, डिप्लीशन रीजन पूरी तरह से खत्म हो जाता है और करंट हमारी इंस्टेंटेनियसली ग्रो कर जाती है। अरे बोलो कहानी समझ आई क्या? क्या फॉरवर्ड बाइस की स्टोरी अच्छे से समझ आई?
यस या नो में जवाब देना। क्या फॉरवर्ड बाइस की स्टोरी अच्छे से समझ आई? अच्छे से समझ आई तो भाई थोड़ा कमेंट बॉक्स में बताएंगे। अभिजीत वाघमरे कह रहे हैं सर स्पीड बढ़ा दो। बढ़ा रहे हैं बेटा, हमारा काम पूरा समझाने का है, काहे चिंता कर रहे हो, सब पढ़ाएंगे बताएंगे। अच्छे से पढ़ो तो तुम फोकस से पढ़ोगे तो तुमको लगेगा कि हाँ मास्टर साहब सही स्पीड पे पढ़ा रहे हैं। इसके बाद कहानी आती है रिवर्स बाइस की। देखना अच्छे से समझना, रिवर्स बाइस में क्या होता है, रिवर्स बाइस में क्या होता है। देखो रिवर्स बाइस में क्या होता है, रिवर्स बाइस की कहानी समझो। रिवर्स बाइस की कहानी है कि अगर हम कहें, अगर हम कहें कि ये हमारा मिड वाला सेगमेंट है, ठीक है। देखो यहां पर मेरे पास कैसा सिस्टम है सर, यहां पर मेरे पास नेगेटिव चार्जेस हैं, इधर मेरे पास पॉजिटिव चार्जेस हैं। ये मेरा पूरा चैम्बर किसका है सर, ये मेरा पूरा चैम्बर पॉजिटिव चार्जेस का है। ओ my God, ये मेरा पूरा सिस्टम किसका है सर, पॉजिटिव चार्जेस का है। अरे भैया, अरे भैया, अरे मालिक, बात एकदम बराबर समझ आ रही है, ये पॉजिटिव का है। और ये हमारा कौन सा है सर, ये हमारा नेगेटिव साइड है। ओहो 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 ओहो, ये हमारे पास जब हमने अपने पी साइड और एन साइड को किसी से नहीं कनेक्ट किया था तो ये वो हमारा डिप्लीशन रीजन बना हुआ है। इधर वाला हिस्सा कैसा है सर, ये वाला हिस्सा नेगेटिव आयन है, इस वाले हिस्से पर पॉजिटिव आयन है। क्यों सर, इधर जो फ्री इलेक्ट्रॉन्स थे इधर वाले होल से रिकंबाइन कर गए थे। अब देखिए, अब हम कह रहे हैं कि इधर नेगेटिव जोड़ दीजिए और इधर क्या जोड़ दीजिए सर, इधर पॉजिटिव जोड़ दीजिए। मतलब इस साइड बैटरी का नेगेटिव जोड़ दो और इस साइड बैटरी का पॉजिटिव जोड़ दो। अरे भैया, अरे भैया, ये क्या कर रहे हैं मास्टर साहब, जो यहां प्रोसेस हो रहा था आप इसी को और बढ़ावा दे रहे हैं। मतलब क्या, मतलब क्या? अरे भैया ये देखो तो, ये अपने पास इलेक्ट्रिक फील्ड थी। अरे भैया ये बैरियर पोटेंशियल की इलेक्ट्रिक फील्ड थी, ईबी। किसकी इलेक्ट्रिक फील्ड थी? बैरियर पोटेंशियल की इलेक्ट्रिक फील्ड थी। अच्छा सर, अच्छा सर, बहुत बढ़िया। और ये मेरी एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड थी। अरे यार, अरे यार, अब मेरी एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड और ये ईबी, एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड क्यों? इधर बैटरी का पॉजिटिव है, इधर बैटरी का नेगेटिव है। अब ये क्या करेगी, अब ये इलेक्ट्रिक फील्ड क्या करेगी, इधर जो फ्री इलेक्ट्रॉन्स हैं, इधर जो फ्री इलेक्ट्रॉन्स हैं, इनको मजबूर करेगी कि तुम उड़ो यहां से। ये इलेक्ट्रिक फील्ड इनको एनर्जी देगी कि तुम उड़ो यहां से। अरे अब भाई साहब, अरे अब भाई साहब, अरे अब भाई साहब, अरे अब भाई साहब, देखो क्या करेगी ये इलेक्ट्रिक फील्ड। ये बैटरी क्या करेगी, यहां से इलेक्ट्रॉन्स को उठाएगी और इधर कंबाइन करवाएगी। और जब इधर कंबाइन करवाएगी भैया, ये देखो, ये हमारे पास क्या था, ये हमारे पास होल्स थे। और जब कंबाइन करवाएगी, अरे तुम सिंपल सी बात ये समझो कि जो बाहर से आने वाली इलेक्ट्रिक फील्ड है वो बैरियर पोटेंशियल के इलेक्ट्रिक फील्ड को बढ़ा रही है। इसका सिंपल सा मतलब है कि यहां पॉजिटिव चार्जेस बढ़ रहे हैं, यहां पर पॉजिटिव चार्जेस बढ़ रहे हैं। अरे क्लियर है, अरे क्लियर है। और इस साइड नेगेटिव आयंस बढ़ती जा रही हैं। अगर नेगेटिव आयंस बढ़ती जा रही हैं तो जो हमारा बैरियर पोटेंशियल है देखो क्या होगा। अब इसमें समझना, ये हमारे पास अप्लाइड वोल्टेज है। जैसे जैसे मैं अप्लाइड वोल्टेज बढ़ाऊंगा मेरा इलेक्ट्रिक फील्ड बढ़ेगा, तो मेरा जो बैरियर पोटेंशियल वाला इलेक्ट्रिक फील्ड है ये भी बढ़ेगा, मतलब मेरा वी भी बढ़ेगा, मतलब मेरा डिप्लीशन रीजन भी, सोचो मेरा डिप्लीशन रीजन भी क्या होगा सर, मेरा डिप्लीशन रीजन भी बढ़ेगा। अरे बात समझ रहे हो, मेरा जो डिप्लीशन रीजन है ये भी बढ़ेगा, बढ़ता जाएगा, बढ़ता जाएगा, बढ़ता जाएगा। इस डिप्लीशन रीजन के अंदर जो इलेक्ट्रिक फील्ड है, इस डिप्लीशन रीजन के अंदर जो इलेक्ट्रिक फील्ड है, ये बैरियर पोटेंशियल वाली इलेक्ट्रिक फील्ड, ये बढ़ती जाएगी, बढ़ती जाएगी, बढ़ती जाएगी, बढ़ती जाएगी। एक समय ऐसा आएगा कि ये इलेक्ट्रिक फील्ड इतनी मजबूत हो जाएगी, ये इलेक्ट्रिक फील्ड इतनी मजबूत हो जाएगी कि यहां के इलेक्ट्रॉन्स को उखाड़ फेंकेगी। समझ रहे हो? इसके अंदर जो ये आयंस बनी हुई है, क्यों बनी हुई है? क्योंकि यहां पर इलेक्ट्रॉन्स है, यहां पे नेगेटिव चार्जेस हैं। ये इलेक्ट्रिक फील्ड बढ़ने लगी, बढ़ने लगी, बढ़ने लगी, इतनी बढ़ गई कि यहां के, यहां के इलेक्ट्रॉन्स को उखाड़ फेंकेगी। अरे क्लियर, अरे क्लियर है, बात समझ आ रही है। इन इलेक्ट्रॉन्स को उखाड़ फेंकेगी और ये यहां वाले के साथ रिकंबाइन करके इधर वाले हिस्से को न्यूट्रल कर देगी और इधर वाले हिस्से को भी न्यूट्रल कर देगी। बोलो बात समझ आ रही है फॉरवर्ड बाइसिंग की, रिवर्स बाइसिंग की? यस या नो में जवाब देना। जैसे जैसे मैं ये बैरियर पोटेंशियल बढ़ाता जा रहा हूं, इसके अंदर जो इलेक्ट्रिक फील्ड है ये बढ़ती जा रही है, बढ़ती जा रही है, बढ़ती जा रही है। चलो भाई, अगर ये इलेक्ट्रिक फील्ड बढ़ती जा रही है, बढ़ती जा रही है, बढ़ती जा रही है, तो क्या होगा? एक समय ऐसा आएगा कि ये इलेक्ट्रिक फील्ड इतनी हो जाएगी कि इसको तोड़ देगी। जब यहां से इन इलेक्ट्रॉन्स को बाहर निकालेगी तो देखो ये इलेक्ट्रॉन तो इलेक्ट्रिक फील्ड के ऑपोजिट भागेगा और अचानक से पूरा बैरियर पोटेंशियल, ये जो पूरा डिप्लीशन रीजन है, ये कोलैप्स कर जाएगा और इंस्टेंटेनियसली एक लार्ज अमाउंट में करंट ऑपोजिट डायरेक्शन में बह जाएगी। मतलब सर, मतलब सर क्या है डिप्लीशन रीजन? यहां देखो, यहां देखो, मेरा जैसे जैसे ये बढ़ेगा डिप्लीशन रीजन बढ़ता जाएगा। उसके बाद क्या होगा? डिप्लीशन रीजन बढ़ने के बाद क्या होगा कि ईबी जो है एट आफ्टर सम टाइम, ध्यान से सुनना क्या होगा, after, after some time EB जो होगा will be, EB will be very large, very large and it will, it will remove, remove electrons from negative ion. अरे बात समझ आ रही, नेगेटिव आयन से इलेक्ट्रॉन को निकालेगा, ठीक है, and depletion region, depletion region will collapse, depletion region will collapse instantaneously. आपका जो डिप्लीशन रीजन है वो इंस्टेंटेनियसली कोलैप्स कर जाएगा और इंटेंट इंस्टेंटेनियसली कोलैप्स करने की वजह से एक करंट आपकी आ जाएगी। कौन सी करंट आ जाएगी? रिवर्स बाइस की करंट आ जाएगी। इंक्रीजेस इन, इंक्रीजेस फ्रॉम कौन से, कौन से, कौन से साइड से सर? ये आ जाएगी एन टू पी साइड। कहां से कहां? एन से लेकर पी साइड की तरफ, क्योंकि ये पॉजिटिव साइड है और ये नेगेटिव साइड है। डिप्लीशन रीजन कोलैप्स कर जाएगा और इंस्टेंटेनियसली अचानक से करंट बढ़ जाएगी जो वोल्टेज पर डिपेंड नहीं करेगी। अच्छा, तो जब ऐसा होता है तो ये ग्राफ जो मिलता है वो ऐसा मिलता है, ऐसा ग्राफ एकदम डायरेक्टली नीचे मिल जाता है। यहां पर जो करंट है ये रिवर्स बाइस की करंट है, ये माइक्रो एम्पियर में है। जिस वोल्टेज पर ये ऐसे मुड़ जाती है इस वोल्टेज को कट ऑफ वोल्टेज बोलते हैं। क्या बोलते हैं भैया? इस वोल्टेज को अपन कट ऑफ वोल्टेज बोलते हैं।
कट ऑफ वोल्टेज बोलते हैं। बोलो क्लैरिटी है? अरे बोलो क्लैरिटी है। This is known as reverse bias, this one is known as reverse bias characteristic. अरे बोल यस या नो में जवाब देंगे सर। क्लैरिटी आ रही है सर? जब ये रिवर्स बाइस में होता है, जैसे फॉरवर्ड बाइस में आप देख रहे थे कि जैसे जैसे आप वी बढ़ा रहे थे धीरे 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 करंट बढ़ रहा था, लेकिन रिवर्स बाइस में क्या होता है? रिवर्स बाइस में क्या होता है? रिवर्स बाइस में क्या होता है समझना, रिवर्स बाइस में करंट नहीं दौड़ती है, ये ना के बराबर दौड़ती है। रिवर्स बाइस में जब तक ये ब्रेक नहीं होगा डिप्लीशन रीजन, तब तक जो करंट होती है वो ना के बराबर होती है, वो माइनॉरिटी कैरियर की वजह से होती है। कोई भी मेजॉरिटी कैरियर उस करंट में कोई रोल प्ले नहीं करता है। इसी वजह से यहां नीचे जो सिंबल बनाया जाता है ना, ये माइक्रो एम्पियर्स का सिंबल बनाया जाता है। ध्यान से देखिएगा, ये जो सिंबल बनाया जाता है ये माइक्रो एम्पियर का बनाया जाता है कि बहुत छोटी सी करंट है, अगर तुम्हारे अंदर से गुजर भी जाएगी ना तो तुमको भनक नहीं लगेगी क्या हुआ। अरे बात समझ आ रही है? ये माइक्रो एम्पियर्स की करंट है, इसी वजह से यहां पे थोड़ा सा ऐसे बार दिख रहा है कि बहुत थोड़ी सी करंट दौड़ रही है। वो किसकी वजह से? वो अपने जो माइनॉरिटी कैरियर्स हैं, जो thermally generated electron hole pair होते हैं, उनकी वजह से दौड़ती है। अरे क्लियर है यहां तक कहानी क्रिस्टल क्लियर है? यस या नो में जवाब देंगे। सेमीकंडक्टर्स का इतना हिस्सा फॉरवर्ड बाइस और रिवर्स बाइस क्लियर क्लियर है sir? Yes sir, yes sir. चलो बहुत बढ़िया। अब इसी में एक कहानी होती है, इसी में एक कहानी होती है, उसको पढ़ लो। वो क्या है? Mass action law. Mass action law, mass action law क्या होता है कि जैसे हम पी टाइप की बात कर रहे हैं उसमें हमारे पास होल्स ज्यादा हैं, अगर हम एन साइड की बात कर रहे हैं तो उसमें हमारे पास इलेक्ट्रॉन्स ज्यादा हैं। तो जो करंट कैरियर्स हैं वो कौन है? वो होल भी करंट कैरियर है और इलेक्ट्रॉन भी करंट कैरियर है। होल क्या कर रहा है? एक खाली जगह क्रिएट कर रहा है एक इलेक्ट्रॉन को जाने के लिए। मतलब ये क्या कर रहा है, जो कंडक्टर्स में प्रॉब्लम हो रहा था, फ्री इलेक्ट्रॉन्स के कोलिजन की वजह से जो हीट लॉस हो रहा था, उस कोलिजन को हमने रिड्यूस कर दिया बहुत अच्छे लेवल पर। मतलब इतने अच्छे लेवल पर रिड्यूस कर दिया कि 100 वाट का काम अब 10 वाट से हो जा रहा है। अरे बात समझ आ रही है? अरे बात समझ आ रही है? कहीं कहीं तो 100 वाट का काम 1 वाट से हो जाता है, इतना अच्छा रिडक्शन होता है। अरे समझ रहे हो, बात समझ आ रही है, क्रिस्टल क्लियर क्लैरिटी आ रही है? हाँ सर, हम क्या कर रहे हैं सर, कोलिजन को रिड्यूस कर दे रहे हैं पीएन जंक्शन की मदद से। अरे ठीक है, हाँ सर, तो ये हमारे पास मास एक्शन लॉ होता है, N E into N H equals to N I square. अरे ठीक है सर, बहुत बढ़िया सर, बहुत बढ़िया सर, यहां तक कहानी क्रिस्टल क्लियर हो रही है। यस सर, यस सर, चलो आगे बढ़ते हैं। अब इसी पीएन जंक्शन का एक यूसेज होता है जिसको बोला जाता है हाफ वेव रेक्टिफायर। इसी पीएन जंक्शन का बहुत तगड़ा सा एक एक्सपेरिमेंट, एक, एक मतलब एप्लीकेशन है जिसका नाम है भैया हाफ वेव रेक्टिफायर और फुल वेव रेक्टिफायर। ये क्या करता है, ये किसी भी आने वाली सप्लाई को डीसी सप्लाई में कन्वर्ट कर देता है। एसी को किसमें सब कन्वर्ट कर देता है, डीसी में, जिसको आप जीरो वाट का बल्ब कहते थे अपने समय पर। आज तो मतलब जो आते हैं बल्ब वो एक वाट के होते हैं, जिसको आप जीरो वाट के नाम से जानते हैं, एलईडी वाले। अपने समय पे जो आप जीरो वाट देखते थे, रंगीन रंगीन वाला बल्ब जो टंगस्टन का लगा होता था वो पच्चीस वाट का होता था, उसको हम जीरो वाट कहते थे। समझ रहे हो, वो पच्चीस वाट का बल्ब हुआ करता था जिसको हम जीरो वाट कह के काम चलाते थे।
चलो आओ आओ मेरे लाल, आओ मेरे सिर, देखो इधर देखो इधर देखो मेरे बच्चा। तो जब हाफ वेव रेक्टिफायर की बात करते हैं तो भैया half wave rectifier, full wave rectifier diode की एक एप्लीकेशन है। कौन सी डायोड की? इसी पीएन जंक्शन डायोड की। तो जब पीएन जंक्शन डायोड की बात करते हैं, जब पीएन जंक्शन डायोड के फॉरवर्ड बाइस की बात करते हैं तो इसको प्रेजेंट कैसे किया जाता है? सर फॉरवर्ड बाइस को प्रेजेंट किया जाता है इस तरह से। अरे क्लियर है? अरे भाई ये पॉजिटिव और ये कौन सा नेगेटिव, और रिवर्स बाइस को कैसे प्रेजेंट किया जाता है? सर रिवर्स बाइस को जब अपन प्रेजेंट करते हैं, ठीक है, तो रिवर्स बाइस को कैसे प्रेजेंट किया जाता है? सर यहां पर नेगेटिव लगाते हैं और यहां पर पॉजिटिव लगाते हैं। रिवर्स बाइस, रिवर्स बाइस कैसे बिहेव करता है? Generally before breakdown it behaves as open switch. ये कैसे बिहेव करता है? ये ओपन स्विच की तरह बिहेव करता है। और फॉरवर्ड बाइस में ये कैसे बिहेव करता है? सर ये क्लोज्ड स्विच की तरह बिहेव करता है। अरे बोलो बात समझ आ रही है क्या? अरे बोलो बात समझ आ रही है क्या? ओपन स्विच क्लोज स्विच की कहानी समझ आ रही है? रिवर्स बाइस में आपने देखा था कि जो करंट थी वो माइक्रो एम्पियर्स में जा रही थी, उस करंट के दौड़ने ना दौड़ने से कोई फर्क नहीं पड़ता है। तो हम ये क्या मान के चलते हैं कि रिवर्स बाइस में अगर ब्रेकडाउन नहीं हुआ है, रिवर्स बाइस में अगर ब्रेकडाउन नहीं हुआ है तो कोई करंट नहीं दौड़ती है, और फॉरवर्ड बाइस में तो करंट दौड़ ही रही है। ठीक है, हाँ सर, चलो चलो चलो, हाँ भाई चलो आ जाओ बच्चों, चलो बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया, आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ, बहुत सही, आखिरी मोमेंट पे दौड़ रहे हैं। अब हमारे पास और कहानी में बहुत ज्यादा कुछ बचा नहीं हुआ है, फटाफट पढ़ेंगे और आगे बढ़ जाएंगे, सवाल लगाएंगे सर। यहां देखो अब हमारे पास आ जाता है half wave rectifier. Half wave rectifier में यहां पर हम एक एसी सप्लाई लगा रहे हैं, ध्यान से देखना, ये जो हम एसी सप्लाई लगा रहे हैं, जब इसको हम फॉरवर्ड दे रहे हैं तो क्या हो रहा है, यहां पर ऐसे आउटपुट जा रहा है। देखो पहले पॉजिटिव में जब हम एसी सप्लाई दे रहे हो तो पहले पॉजिटिव में करंट ऐसे जाएगा, मतलब ये पॉजिटिव होगा ये नेगेटिव होगा, मतलब क्या है सर, ये डायोड फॉरवर्ड बाइस में होगा, फॉरवर्ड बाइस में होगा तो आउटपुट देगा आपको, तो आउटपुट कैसा मिलेगा सर, आउटपुट आपको ये मिलेगा। लेकिन जब आप इसी सप्लाई को नेगेटिव में दोगे, मतलब इस सप्लाई को जब नेगेटिव वाला हिस्सा दोगे, ये वाला हिस्सा तो क्लियर हो गया, जब नेगेटिव वाला हिस्सा दोगे तो क्या होगा, करंट ऐसे दौड़ना चाहेगी, तो ये तुम्हारे पास एन साइड पॉजिटिव हो जाएगा और ये नेगेटिव हो जाएगा, और बिफोर ब्रेकडाउन ये ओपन स्विच की तरह काम करेगा, मतलब लोड पे हमको कोई आउटपुट नहीं मिलेगा, इस लोड में कोई करंट नहीं जाएगी, क्योंकि सर ये स्विच कैसा है सर, ओपन है। फिर देखो, फिर जब अगला यहां पर दोगे, अगला यहां पर दोगे तो भैया ये फॉरवर्ड बाइस में होगा, जब करंट इधर जा रही होगी तो फॉरवर्ड बाइस में होगा, तो आपको आउटपुट मिलेगा। और फिर जब इसका आगे वाला हिस्सा, ये नीचे वाला हिस्सा इसको दोगे, इनपुट दोगे, करंट ऐसे इधर से जाएगी, जब इधर से जाएगी तो ये रिवर्स बाइस में हो जाएगा, ओपन स्विच हो जाएगा, आपको कोई आउटपुट नहीं मिलेगा, आपको कोई आउटपुट नहीं मिलेगा सर। अरे क्लैरिटी, यहां देखो, यहां पर क्या हो रहा है, यहां पर फ्रीक्वेंसी कितनी है सर, 50 हर्ट्ज अगर मान लो, तो यहां पर कितनी है सर, यहां पर भी फ्रीक्वेंसी अपने पास 50 हर्ट्ज, कोई चेंज नहीं हुआ फ्रीक्वेंसी में, फ्रीक्वेंसी में कोई चेंज नहीं हुआ। देखो जब ये पूरा एक साइकिल कंप्लीट कर रहा है उतनी देर में ये अपना एक साइकिल कंप्लीट कर रहा है, बीच में आधा गायब हो जा रहा है, इसको क्या बोलते हैं, हाफ वेव रेक्टिफायर। जब इसी के साथ हम पैरेलल में एक कैपेसिटर लगा देते हैं ना, जब इसी के साथ पैरेलल में एक कैपेसिटर लगा देते हैं तो वो क्या करता है कि ये जो फ्लक्चुएटिंग सप्लाई है ना इसको हटा देता है।
एक कांस्टेंट डीसी सप्लाई आपको मिल जाती है। ये होता है रेक्टिफायर। रेक्टिफायर का यूसेज जानते हो कहां होता है? रेक्टिफायर का यूसेज जानते हो कहां होता है? आपके घरों में होता है रेक्टिफायर का बहुत तगड़ा यूज। बताओ कहां होता है रेक्टिफायर का यूज? देखे हो? बोलो, रेक्टिफायर का यूज देखे हो? बोलो बोलो बोलो, रेक्टिफायर का यूज देखे हो? इन्वर्टर देखे हो? इन्वर्टर, इन्वर्टर जब बैटरी चार्ज होती है ना, जब बैटरी चार्ज होती है तो रेक्टिफायर की वजह से, और जब इन्वर्टर बैटरी को डिस्चार्ज करके आपको, आपको आउटपुट देता है तब तो वो इन्वर्टर होता है। अरे समझ आया? इन्वर्टर जब बैटरी को चार्ज करता है तो वो रेक्टिफायर की वजह से चार्ज करता है, और जब डिस्चार्ज करता है तो वो इन्वर्टर होता है। वो क्या करता है? वो डीसी को एसी में कन्वर्ट करने का काम करता है। रेक्टिफायर क्या करता है सर? एसी को डीसी में कन्वर्ट करने का काम करता है। और जब तक आप एसी को डीसी में कन्वर्ट नहीं करेंगे तब तक आप बैटरी को चार्ज नहीं कर पाएंगे। अरे क्लियर है? अरे क्लियर है। इसी में एक और होता है, इसी में एक और रेक्टिफायर होता है जिसको फुल वेव रेक्टिफायर कहा जाता है। फुल वेव रेक्टिफायर क्या होता है? इसमें दो डायोड्स लगे होते हैं। ध्यान से सुनो, कितने डायोड्स लगे हुए हैं सर? दो डायोड्स लगे हुए हैं। तो जब फॉरवर्ड बाइस का आप इनपुट देते हो तो करंट ऐसे जाएगी, देखो करंट ऐसे जाएगी, तो ये वाला पॉजिटिव डायोड, अरे मतलब डायोड का ये टर्मिनल पॉजिटिव है, ये टर्मिनल नेगेटिव है, तो ये कैसे बिहेव करेगा सर? ये क्लोज्ड स्विच की तरह बिहेव करेगा। और फिर जब यहां करंट पहुंचेगी तो कुछ करंट इधर जाएगी, कुछ करंट इधर आएगी, लेकिन जब ये करंट इधर आ रही होगी तो दिखेगा कि ये पॉजिटिव है, ये नेगेटिव है, मतलब ये डायोड मेरा रिवर्स बाइस में है, और अगर रिवर्स बाइस में है तो ये कैसे बिहेव करेगा? ओपन स्विच की तरह काम करेगा। सर सारी करंट इधर चली जाएगी, ये लूप पूरा कंप्लीट हो जाएगा। अच्छा, जब नीचे वाले की बात करोगे, इसको मैं इधर एक्सप्लेन कर देता हूं, जब नीचे वाले की बात करोगे तो क्या होगा? करंट इसमें ऐसे जाएगा, ये तुम्हारे पास पॉजिटिव, ये तुम्हारे पास नेगेटिव। सोचो करंट इधर से गया और इस, इस रजिस्टर में इधर करंट चला जाएगा, इधर कोई करंट नहीं जाएगा। क्यों? क्योंकि ये पॉजिटिव, ये नेगेटिव, ये रिवर्स बाइस, और रिवर्स बाइस में ये कैसे बिहेव करेगा सर? रिवर्स बाइस में ये बिहेव करेगा सर, रिवर्स बाइस में ये बिहेव करेगा ओपन स्विच की तरह। ओ भाई साहब, ओ भाई साहब, मतलब मतलब सर, मतलब अगर हम ऊपर वाला सेगमेंट दे रहे हैं तब भी हमको इसमें करंट इस डायरेक्शन में मिल रही है, और नीचे वाला सेगमेंट दे रहे हैं तब भी हमको करंट इसी डायरेक्शन में मिल रही है। तो देखो क्या हो रहा है, जब आप आउटपुट, जब आप इनपुट ये दे रहे हो तो आपको आउटपुट यही मिल रहा है, जब इनपुट आप नीचे वाला दे रहे हो तब भी आपको आउटपुट यही मिल रहा है। अरे बात समझ आ रही है? अरे बात समझ आ रही है। तो यहां पे क्या हो जा रहा है, ऊपर वाले की फ्रीक्वेंसी, ऊपर वाले की फ्रीक्वेंसी हंड्रेड है, अरे फिफ्टी है अगर मान लो, अगर ऊपर वाले की फ्रीक्वेंसी फिफ्टी है तो नीचे वाले की फ्रीक्वेंसी कितनी हो जाती है, ये हंड्रेड हो जाती है। इसको रिपल फ्रीक्वेंसी बोलते हैं। क्या बोलते हैं इसको? रिपल फ्रीक्वेंसी बोलते हैं। फ्लक्चुएटिंग सप्लाई है, और जैसे ही इसके पैरेलल में एक कैपेसिटर लगाओगे वो क्या करेगा, इसके फ्लक्चुएटिंग सप्लाई को पास कर देगा, मतलब हटा देगा, और एक डीसी सप्लाई आपको, एक कांस्टेंट डीसी सप्लाई आपको मिल जाएगी।
कैपेसिटर के कारण फुल डीसी कैसे आ रहा है? कैपेसिटर क्या करता है? कैपेसिटर क्या कहता है? कैपेसिटर को एसी पास फिल्टर कहते हैं। वो फ्लक्चुएटिंग सप्लाई को पास हो जाने देता है, वो फ्लक्चुएटिंग सप्लाई को पास हो जाने देता है और एसी सप्लाई को रोक लेता है। अरे बात समझ आ रही है? तो उस टर्मिनल पे एसी का पोटेंशियल, डीसी का पोटेंशियल डिफरेंस हमको मिल जाता है, जो कांस्टेंट पोटेंशियल डिफरेंस होता है। अरे बात समझ आ रही है? इसी वजह से एसी को, एसी, इसको कैपेसिटर को एसी पास फिल्टर कहते हैं। इसका पूरा एक मैकेनिज्म होता है जो आपको जाकर समझ आएगा भविष्य में, जब आप इंजीनियरिंग करोगे, इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग करोगे, तो उस कैपेसिटर का पूरा इलेक्ट्रिक सर्किट डायग्राम होता है, कैसे कैपेसिटर्स लगाए जाते हैं। जब उन डायग्राम्स को आप पढ़ोगे, समझोगे, सीखोगे तो आपको बहुत अच्छे से समझ आएगा। अभी तो यहां बस हवा हवा में आपको ये समझना है कि कैपेसिटर को एसी पास फिल्टर कहते हैं, वो एसी सप्लाई को अपने अंदर से पास हो जाने देता है, डीसी को रोक लेता है। डीसी को रोक लेता है तो टर्मिनल पे आपको एक DC voltage, constant DC voltage मिल जाता है, जिसको आप किसी भी आउटपुट से कनेक्ट करते हो तो उस आउटपुट में एक कांस्टेंट डीसी सप्लाई दौड़ जाती है। ठीक है भाई, ठीक है भाई, चले आगे बढ़े। अरे बोलो बात समझ आ रही है? अरे बात समझ आ रही है? यस सर, चलो सर, चलो सर, फुल वेव रेक्टिफायर हो गया। उसके बाद एक अपने पास आ जाता है अगला, अगला एक एप्लीकेशन आ जाता है जिसका नाम है भैया जीनर डायोड। जीनर डायोड क्या होता है? जीनर डायोड क्या होता है? ये एक ऐसा डायोड होता है, diode that works in reverse bias, diode that works in reverse bias, reverse bias, ठीक है। इस डायोड को प्रेजेंट कैसे किया जाता है? इस डायोड को प्रेजेंट करने का तरीका होता है कि ये आपके पास ये ऐसे प्रेजेंट किया जाता है, ये हमारा पी साइड होता है, ये हमारा एन साइड होता है। याद रखिएगा ये हमारा पी साइड है और ये हमारा एन साइड है। एन साइड पे कौन सा टर्मिनल होता है सर? पॉजिटिव, और पी साइड पे कौन सा टर्मिनल होता है? नेगेटिव। अरे क्लियर है? ये हमारा क्या होता है सर? ये जीनर डायोड होता है। अच्छा, जीनर डायोड की क्या खासियत है कि जीनर डायोड जो होते हैं ना, जीनर डायोड जो होते हैं ना, ये हेविली डॉप्ड होते हैं। जीनर डायोड कैसे होते हैं सर? ये हेविली डॉप्ड होते हैं, मतलब इसमें डोपिंग बहुत ज्यादा करी जाती है। हेविली डोप्ड होते हैं मतलब इसमें जो पेंटावेलेंट और ट्राईवेलेंट इंप्योरिटीज होती हैं ये बहुत ज्यादा ऐड करी जाती है। और इसमें क्या होता है, काम समझना क्या होता है, इसको कैसे काम कराया जाता है कि मतलब भैया हम यहां पे एक ऑल्टरनेटिंग सप्लाई लगा दिए हैं, इधर एक ऑल्टरनेटिंग सप्लाई लगा दिए हैं, और यहां पर हमने क्या कर दिया, यहां पे हमने एक सप्लाई ऐसे लगा दी है, देखिएगा, ठीक है, डीसी सप्लाई, ऑल्टरनेटिंग सप्लाई नहीं, यहां पे हमने एक डीसी सप्लाई लगा दी ऐसे, समझिएगा, अरे सर समझेंगे सर, समझेंगे सर, बहुत बढ़िया सर। इसको हमने ऐसे कनेक्ट कर दिया, ये पॉजिटिव साइड ये नेगेटिव साइड, और इसके पैरेलल में हमने एक लोड लगा दिया है आर एन। अब क्या होता है कि मान लो हमको इस लोड के अक्रॉस आउटपुट चाहिए, इस लोड के अक्रॉस आउटपुट चाहिए हमको we zero, तो हम क्या करेंगे, हम क्या करेंगे, इसको ऐसे डिजाइन करेंगे कि ये वी वोल्ट पर ब्रेकडाउन में चला जाए। जब ये वी वोल्ट पर ब्रेकडाउन में चला जाएगा तो समझो क्या होगा, जब ये वी वोल्ट पर ब्रेकडाउन में चला जाएगा तो क्या हो जाएगा, रिवर्स में ऐसे इसमें करंट ज्यादा दौड़ जाएगी।
अरे क्लियर है। और इसके टर्मिनल पर अब जब करंट यहाँ से पास करेगी तो भैया रिवर्स में जब ब्रेकडाउन हो गया तो ब्रेकडाउन में जो वोल्टेज होता है वो करंट पर डिपेंड नहीं करता है। रिवर्स में ब्रेकडाउन में जो वोल्टेज होता है वो करंट पर डिपेंड नहीं करता है, मतलब करंट बढ़ती जाएगी। आप यहाँ से वोल्टेज बढ़ाओगे, इस we, we output जो आपको चाहिए, we not जो आपको चाहिए, इतने पोटेंशियल डिफरेंस का हमने इसमें ब्रेकडाउन सेट कर दिया। अब हम यहाँ से कितना भी वोल्टेज बढ़ा लें, इसके टर्मिनल्स पे जो मुझे पोटेंशियल डिफरेंस मिलेगा वो कितना मिलेगा, वो we not ही मिलेगा। क्यों? आप वोल्टेज बढ़ाओगे इसके अंदर से करंट बढ़ता चला जाएगा, आप वोल्टेज बढ़ाओगे इसके अंदर से करंट बढ़ता चला जाएगा, लेकिन, लेकिन भैया, लेकिन भैया आउटपुट वोल्टेज पर कोई फर्क नहीं पड़ेगा। अरे समझ आया क्या? जीनर ब्रेकडाउन, जब रिवर्स बाइस तुम पढ़ रहे थे, देखो ये जो तुम रिवर्स बाइस पढ़े हो इसको जीनर ब्रेकडाउन का ही रिवर्स बाइस कहा जाता है, PN junction in reverse bias. देखना क्या हुआ था PN junction in reverse bias में क्या हुआ था भैया, अब इसके बाद जो टर्मिनल्स पे वोल्टेज है वो फिक्स हो गया। अब तुम अगर आउटपुट वाला जो इनपुट वाला वोल्टेज है उसको बढ़ाओगे तो क्या होगा, करंट बढ़ती चली जाएगी, लेकिन जो इसके टर्मिनल्स पे पोटेंशियल डिफरेंस है उसके ऊपर कोई फर्क नहीं पड़ेगा, कोई फर्क नहीं पड़ेगा। मतलब आउटपुट पे हमेशा हमको कितना मिलेगा, आउटपुट पे हमको हमेशा we not मिलेगा। आउटपुट पे हमको हमेशा क्या मिलेगा, आउटपुट पे हमको हमेशा we not voltage मिलता रहेगा। इस लोड में कांस्टेंट करंट जाती रहेगी और ये लोड we not voltage पर कॉन्स्टेंटली काम करता रहेगा। बस इतना ही कॉन्सेप्ट है जीनर डायोड का। अच्छा, जीनर डायोड के साथ एक खासियत भी होती है कि 99% केसेस में इसको रिवर्स करा जा सकता है। मतलब अगर आप इस वोल्टेज को हटाकर जीरो कर दोगे तो ये फिर से, फिर से क्या हो जाएगा, फिर से ये जैसे पीएन जंक्शन, जो बेसिक पीएन जंक्शन होते हैं बिना किसी टर्मिनल के, उसमें आ जाता है। बात समझ आ रही है? मतलब फिर से अपने आप को रीस्टोर कर लेता है। लेकिन एक ब्रेकडाउन होता है जो एवेलांचे ब्रेकडाउन होता है, जो हीटिंग इफेक्ट की वजह से होता है, वो खुद को रीस्टोर नहीं कर पाता। तो एवेलांचे और जीनर ब्रेकडाउन में बस आपको इतनी सी बात याद रखनी है कि एवेलांचे ब्रेकडाउन हीटिंग इफेक्ट की वजह से होता है, जो अपने आप को रिस्टोर नहीं कर पाता है, क्योंकि इतनी ज्यादा हीटिंग हो जाती है कि वो डायोड खराब हो जाते हैं। और जो जीनर ब्रेकडाउन होता है वो इलेक्ट्रिक फील्ड की वजह से ब्रेकडाउन होता है, मतलब आयंस को उठा लेता है वहाँ से, तो जब वो इलेक्ट्रिक फील्ड हट जाएगी तो फिर से वो आयंस वहाँ आ जाती हैं। अरे क्लैरिटी है? तो इसको हम कहते हैं जीनर ब्रेकडाउन, और जीनर ब्रेकडाउन रिवर्सिबल होता है। ठीक है सर, डायोड के डायग्राम, हाँ डायोड के डायग्राम्स याद करने हैं, ये बोर्ड एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत फ्रीक्वेंटली बोर्ड एग्जाम में पूछे जाते हैं। ठीक है बच्चों, चलो आ जाओ, आ जाओ, आ जाओ भाई, आ जाओ भाई, स्टोरी को आगे लेकर चलते हैं, कहानी में और आगे बढ़ते हैं और कहानी सीखते हैं और समझते हैं भाई। ठीक है भैया, चलो चलो सर, चलो सर, आ जाओ सर। अब इसके बाद हमारे पास कुछ बेसिक डायोड्स होते हैं, जैसे फोटो डायोड, सिंपल कहानी लिख दी गई है। इसमें क्या होता है कि जब इसके ऊपर लाइट पड़ती है ना, जब इसके ऊपर लाइट पड़ती है तो इनके अंदर करंट दौड़ने लग जाती है, और इन्हीं खूब सारे फोटो डायोड्स को मिला के वो सोलर पैनल बनाया जाता है। जब उनके ऊपर सनलाइट पड़ती है तो खूब सारी करंट निकलती है और वो करंट एक बैटरी को जाती है, वो बैटरी को चार्ज करती है। या अगर आजकल तो जमाना ऐसा है कि डायरेक्टली लोग सोलर पैनल लगवा लेते हैं, घर पे अपनी इलेक्ट्रिसिटी लगवा लेते हैं, जितनी एक्स्ट्रा इलेक्ट्रिसिटी जनरेट होती है वो सब ग्रिड को चली जाती है।
और उसके बदले में आपको इलेक्ट्रिसिटी गवर्नमेंट देती रहती है। ठीक है, चलो भाई, ये तो अपने पास हो गया फोटो डायोड। उसके बाद बात करते हैं एलईडी का। एलईडी क्या होता है? फॉरवर्ड बाइस में जब किसी डायोड के थ्रू करंट फ्लो कराई जाती है तो वो डायोड क्या करता है, वो डायोड के जो इलेक्ट्रॉन्स होते हैं वो एक्सेलरेट होने लग जाते हैं, और जब वो एक्सेलरेट होते हैं तो जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन एमिट करते हैं वो विजिबल रेडिएशन में आता है और इसका नाम एलईडी होता है, जिसका नाम कहते हैं भैया लाइट एमिटिंग डायोड। ठीक है, ठीक ठाक थ्योरी है, पढ़ लीजिएगा इसको, यहां से आपको सब कुछ मिल जाएगा। उसके बाद अपने पास सोलर सेल। सोलर सेल क्या है? सोलर सेल क्या है? कॉम्बिनेशन है खूब सारे फोटो डायोड्स का। जब इसके ऊपर लाइट पड़ती है ना तो ये क्या करता है, करंट जनरेट करता है। करंट जनरेट करता है, उस करंट की वजह से, उस करंट की वजह से हीटिंग इफेक्ट आएगा, हीटिंग इफेक्ट आने की वजह से आपका खाना वाना पक जाता है। अरे ठीक है, generation of voltage due to bombardment of bombardment of optical photons. जो ऑप्टिकल फोटॉन्स गिरते हैं, जो ऊपर से फोटॉन्स गिर रहे हैं, उनकी बम्बार्डमेंट की वजह से, उनके बम्बार्डमेंट की वजह से क्या होता है, फोटोवोल्टेइक मोड लगा होता है, फोटोवोल्टेइक सेल लगे होते हैं। वो सेल क्या करते हैं, पोटेंशियल डिफरेंस क्रिएट करते हैं, जिसकी वजह से करंट आती है, और उस करंट की वजह से क्या होता है कि हमारा इक्विपमेंट चार्ज कर लिया जाता है। जो सोलर कुकर होते हैं उसमें नीचे कॉइल्स लगी होती हैं, वो कॉइल क्या करती है, अपने अंदर करंट जनरेट कराती है, और उसकी वजह से हीटिंग इफेक्ट आता है और आपका खाना पक जाता है। ठीक है, चलो भाई बहुत बढ़िया। सिंबल देखो, सोलर सेल का वही सिंबल है, ठीक है भैया, जैसे हमारे फोटो सेल्स का था। यहां तक हमारी कहानी खत्म होती है। इसके बाद हम आ जाते हैं अपने सवालों पर। देखो भाई, हमारा जो सबसे पहला सवाल है वो बताओ, electrical conductivity of semiconductor. Electrical conductivity of semiconductor decreases with rise in temperature, increases with rise in temperature, does not change with rise in temperature, first increases then decreases with rise in temperature. तो हम क्या जानते हैं, हम क्या जानते हैं सर, जब हम सेमीकंडक्टर की बात करते हैं तो रूम टेम्परेचर पर ही उसके अंदर इलेक्ट्रॉन होल पेयर जनरेट हो जाता है। अगर आप टेम्परेचर बढ़ाओगे, चलो अब आ जाओ सवाल पे आते हैं भाई। गुरुजी देखो वादा किया था आपके साथ रहेंगे और अभी तक है, बहुत बढ़िया, हमको बहुत अच्छा लग रहा है बेटा, बहुत अच्छा लग रहा है, मजा मजा आ जा रहा है एकदम से भाई। राम राम, चलो भैया I am back, बहुत अच्छा, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। तो देखो क्या होगा इसमें, क्या होता है कि जब हम टेम्परेचर बढ़ाते हैं तो thermally generated electron hole pair बढ़ता है, और अगर thermally generated electron hole pair बढ़ेगा तो सर कंडक्टिविटी बढ़ेगी, increases with the rise in temperature, B will be the right answer. अच्छा, उसके बाद अगला सवाल देखो, अगला सवाल कह रहा है let NP and NE be the number of holes and conduction electrons respectively in semiconductor, then कौन सा सही है, कौन सा सही है? अगर मैं इंट्रिंसिक सेमीकंडक्टर की बात करूं तो इंट्रिंसिक में क्या होता है, number of number of number of आपके पास होल्स जो होते हैं वो नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स के बराबर होते हैं, तो सी आपके पास सही आंसर हो जाएगा। सी जो होगा ये हमारे पास सही आंसर हो जाएगा। चलो भैया, चलो भैया, चलो भैया, चलो भैया, अफीम बीड़ी सिगरेट दारू, अरे वाह, अरे वाह, क्या बात है, बहुत बढ़िया। अफीम बीड़ी सिगरेट दारू, यही सब चलाओ तुम लोग, पागल हो, ऐसे पढ़ो। पापा कह रहे sir are you single, I am married with a very little six month daughter.
The seven month daughter, eight month daughter होने वाली है। मेरी बीवी ने देख लिया ना, मुझे उड़ा देगी कि तुझे इतना नहीं याद है, क्या करेगा भाई जीवन में। इधर ध्यान से देखो, a pure semiconductor has equal electron and hole concentration. अरे ठीक है, doping by an indium increases NH2 यहां तक, what is Ne in the doped semiconductor? Ne कितना होगा, Ne कितना होगा? तो सर हम क्या जानते हैं sir, NH into Ne equals to Ni square. अरे कितने हैं भैया? A pure semiconductor has equal electron and hole concentration of 10 to the power 16 meter cube. Doping by indium increases NH to 5 into 10 to the power 22 meter cube. What is Ne doped in semiconductor? What is Ne doped in semiconductor? कितना Ne dope किया जाएगा, कितना Ne dope किया जाएगा? तो NH into Ne equals to Ni square. Ni square, number of electron carrier, number of current carrier कितने हैं, नंबर ऑफ करंट कैरियर कितने हैं सर? 10 to the power 16। यहां रख देना है। अपने पास NH given है, क्या Ne निकाल सकते हैं? अरे क्या Ne निकाल सकते हैं? यस सर, बहुत बढ़िया, इजी पेजी। चलो आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल देखो, ये सवाल देखो, ये क्या क्वेश्चन कह रहा, ये क्वेश्चन कह रहा two volt battery is connected across a point A and B as shown in figure given below. Assuming that the resistance of each diode is zero in forward bias and infinity in reverse bias, the current supply by the battery when its positive terminal is connected to A. जब बैटरी का पॉजिटिव टर्मिनल ए से कनेक्ट होगा तो इसमें कितना करंट दौड़ेगा, इसमें कितना करंट दौड़ेगा, ये आपसे सवाल पूछा गया। कितने वोल्ट की बैटरी, बैटरी का वोल्टेज नहीं दे रखा है क्या? टू वोल्ट बैटरी दे तो रखा है, ये दो वोल्ट की बैटरी है, तो देखो क्या होगा, दो वोल्ट की बैटरी, इसमें कोई करंट दौड़ाएगी क्या? नहीं सर, ये तो ओपन स्विच की तरह काम करेगा। क्यों सर? क्योंकि ये रिवर्स बाइस में होगा, और ये कौन सी बाइस में होगा सर? ये फॉरवर्ड बाइस में होगा, तो मतलब इसमें सारी करंट जाएगी, इसका रेजिस्टेंस जीरो है। ये देखो, ये ओपन स्विच हो जाएगा, सारी करंट इसके थ्रू पास कर जाएगी। बोलो क्या आंसर आएगा, बोलो क्या आंसर आएगा sir? 0.2, yes sir, two by ten that is one by five, बहुत बढ़िया, 0.2 एम्पियर। क्या बात है यार बच्चों, क्या बात है भैया, क्या बात है भाई, क्या बात है भाई, क्या बात है। चलो भैया, हाँ चलो भैया आ जाओ, आगे बढ़ो, आगे बढ़ो। ये सवाल देखो, ये सवाल क्या कह रहा है, in the following circuit I one I two are respectively. आपको बताना है I one और आई टू की वैल्यू क्या होगी, आपको बताना है I one और आई टू की वैल्यू क्या होगी। देखिए कौन बता पाता है, देखिए कौन बता पाता है I one और आई टू की वैल्यू। फटाक से आंसर करो जरा। तो I one और आई टू की वैल्यू क्या होगी, इस तरह के सवाल JEE mains में पूछे जाएंगे, याद रखिएगा। आसान सवाल होते हैं, मतलब फोकट का नंबर देके जाते हैं, फोकट का नंबर देके जाते हैं, बिना किसी मेहनत का नंबर होता है। In the following circuit I one and I two are respectively, I one और आई टू क्या होगा सर? देखो क्या होगा, यहां से ये जाएगा सर, ये फॉरवर्ड बाइस में है, ये भी फॉरवर्ड बाइस में, सारी करंट इधर चली जाएगी। अरे भैया इसमें कोई करंट नहीं जाएगा, मतलब I one कितना हो जाएगा सर? I one zero हो जाएगा। आई टू कितना हो जाएगा? अरे फॉरवर्ड बाइस का मतलब जीरो रेजिस्टेंस ना भाई, तो ये तो करंट इलेक्ट्रिसिटी का टॉपिक हो गया, तो भैया कितना हो जाएगा I two? Sir V by R, तो वी कितना है सर 10 divided by two into ten to the power minus three, तो टू फाइव जा टेन, मतलब कितना 5 मिली एम्पियर। तो 0 और 5 मिली एम्पियर, I one जो होगा वो 0 होगा, आई टू जो होगा वो 5 मिली एम्पियर होगा। सर अपने पास डी आंसर सही हो जाएगा। अरे समझ आया क्या? अरे समझ आया क्या? अरे समझ आया क्या? डी आंसर सही होगा भैया, डी आंसर सही होगा भैया, 5 मिली एम्पियर और 0 नहीं। ये I one है और ये आई टू है, I one और आई टू की वैल्यू लिखनी है रिस्पेक्टिवली, तो 0 and 5 milli ampere, D will be the right answer. हाँ बहुत बढ़िया, बहुत अच्छा बच्चों, आ जाओ आगे बढ़ो, आ जाओ आगे बढ़ो। 188 पर चलते हैं। 188 क्या कह रहा है? 188 क्या कह रहा है? जरा इसका आंसर बता दो तो, जरा इसका आंसर बता दो तो। देखिए देखिए हम जो पढ़ाए बताए समझाए उसका कोई फायदा निकला भी है कि नहीं निकला है? चलो फटाक से आंसर बताओ तो। अबे आई टू वाला फिर से प्लीज। अरे गधा दास, अरे गधा दास, इधर देखो तुम कहां गए भैया, यहां देखो, यहां से करंट चलेगी, ये शॉर्ट है, ये भी शॉर्ट है, तो सारी करंट ऐसे जाएगी ना भाई, इसमें और इसमें कहां कोई करंट जाएगी, समझ रहे हो ना? Simple current always follow simplest path. इसमें कोई करंट नहीं गई, I one zero हो गया, इसमें भी कोई करंट नहीं गई, ये भी जीरो हो गया। तो इन दोनों रेजिस्टेंस को क्यों काउंट करोगे? 2 किलो ओम का एक ही रेजिस्टेंस तो है यार, तो जो करंट यहां से आ रही है वही तो यहां जा रही है, तो टोटल करंट कितने दौड़ रही है? 5 मिली एम्पियर। अरे धीरज, अरे धीरज थोड़ा जागो भैया, ये सवाल करके बताओ क्या कह रहा है। The battery of voltage 6 volt, 6 volt है यहां पे, तो अपने से क्या पूछ रहा है? The current through 100 ohm resistance, इस 100 ओम रेजिस्टेंस में कितना जाएगा? इसमें कोई करंट नहीं जाएगा, मतलब इसको डिस्कनेक्ट कर दो तो 100 ओम ये, 150 ओम ये, 250 ओम का रेजिस्टेंस हो गया, 6 वोल्ट की बैटरी हो गई, तो I will be equal to six by two five zero. अरे हो गया क्या? I equals to six divided by two five zero ampere, खत्म बात। जो आ जाए वो आंसर, जो आ जाए वो आंसर निकाल देना, जो आ जाए वो आंसर निकाल देना। सर कल प्री बोर्ड तो मैं जा सकता हूं क्या? हाँ जाओ जाओ जाओ, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। लॉजिक गेट सब इसके बाद पढ़ाने वाला हूं, तो देख लो। अगर इतनी देर रुके हो तो थोड़ी देर और रुक जाओ, थोड़ी देर, आधे घंटे से 40 मिनट रुकोगे, पूरा लॉजिक गेट्स बहुत तगड़े से खत्म हो जाएगा और आगे बढ़ जाओगे, ठीक है। चलो अब इस टाइप पे मैं एक दो, एक दो सवाल इसमें छोड़ देता हूं होमवर्क के लिए, इन सारे क्वेश्चंस को ट्राई करना। एक सवाल ये रहा, देखो बढ़िया क्वेश्चन है, लगा ले जाओगे। एक सवाल ये रहा, ये भी बढ़िया क्वेश्चन है, लगा ले जाओगे, ठीक है। सेम वही ओपन स्विच क्लोज स्विच, ये भी आपके पास बढ़िया क्वेश्चन है, लगा ले जाओगे। ये आपके पास क्वेश्चन है, इन क्वेश्चंस को आपको खुद ने सॉल्व करना है। अब इसके बाद हम बात करते हैं बेसिक्स ऑफ लॉजिक गेट, समझिएगा। अब हमारे पास कहानी शुरू होती है, अब हमारे पास हमारी मुद्दे वाली कहानी शुरू होती है, जो अगले आधे घंटे हैं। इस अगले आधे घंटे को अपना दिल, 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 दिमाग, मन, बुद्धि सब थाम के बैठ जाइए, क्योंकि इस आधे घंटे से, इस आधे घंटे से आपका एक सवाल निकलेगा 100% फिक्स।
डायोड का सर, डायोड का भी रेजिस्टेंस है, तो डायोड का रेजिस्टेंस है तो ऐड कर लेना यार सीरीज में, और क्या, डायोड का रेजिस्टेंस है तो उसको भी सीरीज में ऐड कर लेना, इतना ही तो करना है यार। हाँ ठीक है, चलो आओ। देखो जब हम लॉजिक गेट्स की बात करते हैं ना तो हमारे पास तीन बेसिक गेट हो, गेट होते हैं। एक और गेट होता है, एक एंड गेट होता है और एक नॉट गेट होता है। कितने गेट होते हैं? तीन बेसिक गेट होते हैं। वैसे टोटल हमारे पास जो हमारे सिलेबस में गेट्स हैं वो छह गेट हैं। एक और है, एक नॉट है, ये अपने पास एक और है, एक एंड है, एक नॉट है, एक नॉर है, एक नैंड है और एक जॉर है। ये हमारे पास टोटल चार, तीन, तीन डेराइव्ड और तीन फंडामेंटल, तीन डेराइव्ड और तीन फंडामेंटल गेट्स हैं जिनके बारे में हमको पढ़ना है। तो पहले हम फंडामेंटल गेट की बात करते हैं, और गेट, ठीक है। ये सब जो लिखा है ये सब बकवास है, इन सब का वास्तविकता से कोई संबंध नहीं है। और गेट में आपको क्या याद करना है सर, और गेट का सिंबल क्या होता है, और दूसरा और गेट का इलेक्ट्रिकल एनालॉगी क्या होता है। तो और गेट का इलेक्ट्रिकल एनालॉगी होता है ये दो स्विच, देखना भैया, और गेट का जो इलेक्ट्रिकल एनालॉगी होता है वो ये दो स्विच होते हैं, और इस दो स्विच से यहां एक बल्ब लगा होता है। इलेक्ट्रिकल एनालॉगी का अगर गेम आपको समझ आ गया तो आपको सारा मामला समझ आ जाएगा सर। देखो ये वी वोल्ट की बैटरी है। जब हम लॉजिक गेट की बात करते हैं तो हम सबको पता है लॉजिक गेट में बस सारा गेम किस पर होता है, यस या नो पर। अगर आपको वन मिल रहा है मतलब आपका आउटपुट क्या है सर, यस। अगर आप नो आंसर करना चाहते हैं मतलब आपको आउटपुट नहीं मिला, तो उसको हम किससे प्रेजेंट करते हैं सर, जीरो से। इसको डिजिटल लैंग्वेज कहते हैं, वन एंड जीरो, मतलब यस और नो। अगर आपको आउटपुट मिला है तो वन आएगा, अगर आपको आउटपुट नहीं मिला है तो जीरो आएगा। अगर आपने इनपुट दिया है तो वन, अगर आपने इनपुट नहीं दिया है तो जीरो। कितने लोगों को इस बात की क्लैरिटी है? कितने लोगों को इस बात की क्लैरिटी है? यस या नो में जवाब देना, यस या नो में जवाब देना। लॉजिक गेट्स में वन का मतलब होता है इनपुट दिया है और वन हमको मिला है तो मतलब आउटपुट मिला है। जीरो का मतलब है हमने इनपुट नहीं दिया है और अगर हमको आउटपुट में जीरो मिला है तो मतलब हमें आउटपुट कुछ नहीं मिला है। अरे क्लियर? अमित लुनिया कह रहे हैं मस्त तरीके से MODERN PHYSICS हो गया गुरुजी, मेरा बहुत बड़ा आशीर्वाद है आप लोगों के साथ, मन लगा के पढ़ते रहिए, ज्यादा समस्या में आने की जरूरत नहीं है। तो देखिए अब क्या हुआ, यहां पर हमारे पास दो इनपुट है, जैसे ये ए है और ये बी है, ठीक है। तो इसका क्या होता है, इसकी हम एक टेबल बनाते हैं जिसको ट्रुथ टेबल कहते हैं। ऐसे लिखा जाता है ए, ऐसे लिखा जाता है बी, और यहां पर जो आउटपुट मिलता है वो होता है आपके पास एक्स, ठीक है। तो और गेट में पॉसिबिलिटी देखिए क्या क्या हो सकती है। और गेट में पॉसिबिलिटी सर दोनों जीरो हो सकते हैं, सर एक वन एक जीरो हो सकता है, सर एक जीरो एक वन हो सकता है, सर दोनों वन हो सकते हैं। मतलब समझो दोनों जीरो होने का मतलब क्या है कि मेरे दोनों स्विच ओपन है। अगर मेरे दोनों स्विच ओपन है क्या ये बल्ब ग्लो करेगा? नहीं सर, तो आउटपुट हमको क्या मिला? जीरो। अगर हम एक स्विच को क्लोज कर दें, एक स्विच को ओपन रखें, मतलब ए को क्लोज कर दें बी को ओपन रखेंगे, क्या बल्ब ग्लो करेगा? यस सर, करंट इधर से जाएगी, बल्ब ग्लो करेगा, हमको आउटपुट मिलेगा वन। अब सोचो अब दूसरी बात क्या, हम बी को क्लोज कर दें और ए को ओपन कर दें, अब करंट नीचे से जाएगी, बल्ब ग्लो करेगा, हमको आउटपुट मिलेगा एस वन। फाइनल सिचुएशन सोचो कि अगर हमने दोनों को क्लोज कर दिया तब भी करंट इधर से भी जाएगी और इधर से जाएगी और बल्ब ग्लो करेगा, तो सर हमको आउटपुट मिलेगा वन। ये होता है हमारे पास और gate, that is equal to A plus B. और गेट किसके बराबर होता है सर? ए प्लस बी के बराबर होता है, ठीक है। अच्छा सर बहुत बढ़िया। उसके बाद दूसरा गेट आता है हमारे पास, दूसरा गेट आता है हमारे पास, उस गेट का नाम है भैया एंड गेट। एंड गेट क्या होता है, इस पे मत ध्यान दो, ये बकवास चीज है। एंड गेट का ये सिंबल होता है, इस सिंबल को हमको याद कर लेना है। एंड गेट का ये सिंबल होता है, इस सिंबल को हमको याद कर लेना है। एंड गेट क्या कहता है? एंड गेट कहता है, एंड गेट कहता है कि एक काम करो, ये तुम्हारे पास, ये तुम्हारे पास ये बल्ब है, इसमें एक स्विच यहां पर लगा हुआ है और एक स्विच आपके पास यहां पर लगा हुआ है, ध्यान से देखिएगा, और यहां पर आपकी बैटरी लगी हुई है, इधर आपके पास बैटरी लगी हुई है, समझिएगा। ये आपके पास ए इनपुट है, ये आपके पास बी इनपुट है और ये आपके पास आउटपुट है बल्ब का। अगर बल्ब ग्लो किया तो आउटपुट वन, अगर बल्ब ग्लो नहीं किया तो आउटपुट जीरो। अब समझो, अब इसका ट्रूथ टेबल बनाओ, यहां लिखो ए, यहां लिखो बी और आउटपुट लिखो एक्स। चलो आ जाओ, चलो आ जाओ मेरे मित्र, मेरे प्यारे बच्चे, चलो समझो, देखो सारी पॉसिबिलिटीज देख लो। एक ही क्या पॉसिबिलिटी हो सकती है सर? दोनों ओपन हो, ए ओपन हो बी क्लोज हो, फिर दोनों मतलब ए, ए ओपन हो बी क्लोज हो, ठीक है, ए क्लोज बी ओपन, और या फिर दोनों क्लोज। अब सोचो जो आउटपुट मिलेगा वो क्या मिलेगा, जो आउटपुट मिलेगा वो क्या मिलेगा? अगर तुम इसमें से कोई सा भी स्विच ओपन किए हो, जब दोनों ओपन किए हो बल्ब नहीं ग्लो करेगा। अच्छा एक को क्लोज कर दूं, एक को ओपन कर दूं, सर सर्किट क्लोज ही नहीं होगा, सर कुछ आउटपुट नहीं मिलेगा, सर कुछ आउटपुट नहीं मिलेगा। आउटपुट कब मिलेगा? जब दोनों क्लोज होंगे, मतलब दोनों पे जब इनपुट वन होगा तभी हमको एक आउटपुट मिलेगा। बोलो समझ आ रही है क्या बात? अरे बोलो समझ आ रही है क्या बात? अमित लुनिया कह रहे हैं ये देखने के बाद मॉडर्न का और कुछ नहीं दे। नहीं भाई, हो गया, हो गया, अब दूसरा चैप्टर भी पढ़ना है, ज्यादा परेशान नहीं होना है, सब कुछ कवर हो गया, ठीक है, सब कवर हो गया भाई। चलो आओ देखो, यहां पर हमारे पास कहानी हो गई, यहां पर हमारे पास कहानी हो गई किसकी, ये हमारे पास कहानी हो गई भैया एंड गेट की। अच्छा सर, अच्छा सर, अच्छा सर, इसके बाद अगला एक गेट है जिसका नाम है भैया नॉट गेट. अगला जो गेट है उस गेट का नाम है नॉट गेट. ये बता दो इस गेट में तुमको कोई समस्या है? इस गेट में तुमको कोई समस्या है? लॉजिक गेट का ये सिंबल याद रखोगे, ये ए डॉट बी होता है। देखो भाई, zero into zero zero, one into zero zero, zero into one zero, one into one one. Output याद रखना, इसी आउटपुट से हम आइडेंटिफाई करेंगे कि हमारा जो आउटपुट गेट बन रहा है वो कौन सा गेट बन रहा है। जमाने भर में मिलते हैं आशिक कई, मगर वतन से खूबसूरत कोई सनम नहीं होता। नोटों में भी लिपट कर सोने में सिमट कर मरे हैं कई, मगर तिरंगे से खूबसूरत कोई कफन नहीं होता। प्रिपेयर फॉर एनडीए, जय हिंद। बहुत बढ़िया, एनडीए जय हिंद, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, वेरी गुड, वेरी गुड। चलो भैया बहुत अच्छा है।
बहुत अच्छा है, क्या समझाएं बेटा इसमें, थोड़ा समझाइए प्लीज। समझो, यही समझो, यही एंड गेट है। इस एंड गेट का एक इलेक्ट्रिकल से इलेक्ट्रिकल एनालॉगी है, ऐसे एंड गेट काम करता है। ए पर अगर आपने इनपुट दिया है मतलब ए पर आपने वन दिया है। अगर दोनों स्विच को ओपन रखा है मतलब हमने दोनों स्विच को ओपन रखा है, तो देखो ए भी जीरो बी भी जीरो, हमारे पास हमारा बल्ब ग्लो करेगा नहीं ग्लो करेगा, तो आउटपुट क्या हो जाएगा सर, जीरो। अच्छा, ए को हम क्लोज कर दें और बी को हम ओपन रखें तो क्या हमको कोई आउटपुट मिलेगा? क्या हमारा बल्ब ग्लो करेगा? नहीं करेगा सर। ए को जिसको हमने क्लोज किया उसको हमने वन दिया, जिसको हमने ओपन रखा उसको हमने जीरो दिया। अरे क्लियर है? अच्छा भैया आउटपुट क्या मिलेगा सर, जीरो। अच्छा उसके बाद क्या है, उसके बाद क्या है, इसके बाद की सिचुएशन ये है कि अगर हम ए को, ए को ओपन कर दें, अच्छा ए को क्लोज कर दें और बी दोनों को क्लोज कर दें, अगर दोनों को क्लोज कर देंगे तभी ये बल्ब ग्लो करेगा, तो हमको आउटपुट मिलेगा एज वन। पर सर, सर पर वन जीरो है क्या, कैसे मिलेगा? क्या कह रहे हो आशीष कुमार सर? हमारे सीएस में है लॉजिक गेट। अच्छा सर्किट इनकम्प्लीट हो रही है सर, कहां इनकम्प्लीट हो रही है सर्किट? कब इनकम, सर्किट कब कंप्लीट होगी? जब दोनों पर वन होगा, मतलब ये भी क्लोज होगा और ये भी क्लोज होगा। जब दोनों क्लोज होगा तभी आपको आउटपुट मिलेगा, तभी ये बल्ब ग्लो करेगा। This is the characteristic of, this is the characteristic of and gate. अच्छा सर, अच्छा सर एंड गेट क्या करता है? जो भी इनपुट दे रहे हो, वन जीरो दे रहे हो तो मल्टीप्लाई कर देगा, जीरो जीरो दे रहे हो मल्टीप्लाई कर देगा, अगर जीरो वन दोगे तब भी मल्टीप्लाई कर देगा, वन वन दोगे तब भी मल्टीप्लाई कर देगा। और गेट क्या करता है सर? आउटपुट को मतलब इनपुट को ऐड कर देता है। अब उसके बाद, उसके बाद जो हमारा अगला गेट आता है, इस गेट का नाम है भैया not gate. ये क्या करता है? ये क्या करता है? ये आपके पास बल्ब लगा हुआ है, ये स्विच लगा हुआ है, इसमें एक ही इनपुट होता है और आउटपुट होता है। ये इनपुट क्या है समझो, की पर हम इनपुट दे रहे हैं, मतलब अगर तुम ये बताओ मैं इस की को क्लोज कर दूं, जो मेरा आउटपुट है वो एक्स है, अगर मैं इस की को क्लोज कर दूं, समझो अगर मैं इस की को वन दे दूं तो मेरा बल्ब ग्लो करेगा सर, ये शॉर्ट हो जाएगा, अगर शॉर्ट हो जाएगा सारी करंट यहां से दौड़ जाएगी, हमको कोई आउटपुट नहीं मिलेगा। Not gate क्या कर रहा है? जो इनपुट आ रहा है उसको पलट दे रहा है, वन आ रहा है तो जीरो कर दे रहा है, जीरो आ रहा है तो वन कर दे रहा है। अरे क्लियर है क्या? अब अगर तुम इस स्विच को ओपन रखोगे तो ये बल्ब ग्लो करेगा, तब इसके अंदर से करंट जाएगी तो ये वन हो जाता है। इस तरह की ट्रुथ टेबल किसकी होती है? ये not gate की होती है। Not gate क्या करता है? अपने आने वाले इनपुट को जस्ट पलट देता है, वन आएगा तो जीरो, जीरो आएगा तो वन, और ये इसका सिंबल होता है, ये not gate का सिंबल होता है, मतलब ऐसे बनेगा और इसके साथ ये लग जाएगा, ठीक है। अब इसके बाद अगला फॉर्मेशन समझो, अगला फॉर्मेशन समझोगे वहां से तुमको गेट्स बहुत अच्छे से क्लियर होना शुरू हो जाएगा। हाँ, क्लोज ओपन का सिंबल है वन और जीरो। यस, अगर क्लोज्ड है मतलब वन, अगर ओपन है मतलब जीरो। मैंने कई बार बताया, शुरुआत में ही बताया, शुरुआत में ही बताया, शुरुआत में ही समझाया कि अगर आप इनपुट दे रहे हैं मतलब वन, अगर आप इनपुट नहीं दे रहे हैं मतलब जीरो। अगर आपने स्विच को ओपन कर रखा है मतलब आपने इनपुट नहीं दिया है मतलब जीरो। अगर आपने स्विच को क्लोज कर रखा है मतलब आपने इनपुट दिया है मतलब इनपुट है वन।
बल्ब ग्लो कर रहा है मतलब आपको आउटपुट मिल रहा है तो वन, और अगर बल्ब नहीं ग्लो कर रहा है तो आपको आउटपुट नहीं मिल रहा है तो इसका मतलब जीरो। अरे बोलो समझ आया क्या? आशीष कुमार बोलो समझ आया क्या? यस या नो में जवाब देंगे भाई, यस या नो में जवाब देंगे। बोलो बात समझ आई क्या? बोलो बेटा बात समझ आई क्या? बोलो बोलो बोलो, जल्दी बोलेंगे, जल्दी बोलेंगे, जल्दी बोलेंगे। Yes sir, yes sir, yes sir. चलो सर, चलो सर, बहुत बढ़िया सर, बहुत बढ़िया सर। कहानी को आगे लेकर चलते हैं, कहानी को आगे लेकर चलते हैं। अब हमारे पास अगली स्टोरी आती है नॉर गेट की। नॉर गेट क्या है? नॉर गेट क्या है सर? ये कॉम्बिनेशन है और गेट प्लस नॉट गेट का। समझना किसका कॉम्बिनेशन है? और प्लस नॉट गेट का। तो और गेट क्या होता है सर? सर ये और गेट होता है। इसके आगे बिंदी लगने का मतलब क्या है? ये नॉट गेट है। अरे क्लियर है? बिंदी लगने का मतलब क्या है सर? नॉट गेट है। ये आपके पास ए है, ये आपके पास बी है। यहां पर आपको एक इनपुट मिल रहा है वाई और फाइनल आउटपुट मिल रहा है आपको एक्स। तो ध्यान से सुनिएगा मेरी बात, अगर मैं ट्रुथ टेबल बनाने जाऊंगा तो ए बी, ये मेरे दो स्विचेस हैं, ए बी मेरे दो स्विचेस हैं, इनकी क्या पॉसिबिलिटी हो सकती है? इससे हमको दो आउटपुट मिल रहा है, एक पहले वाई मिल रहा है और वाई के बाद फाइनल आउटपुट मुझे एक्स मिल रहा है। ध्यान से सुनिएगा, बहुत अच्छे से सुनिएगा, बहुत अच्छे से समझने की कोशिश करिएगा सर, सब समझ आ जाएगा। हाँ नमन सर, कमेंट क्या है बेटा? कमेंट क्या कमेंट है भाई नमन सर? प्रोटॉन में जो आपने रिकॉर्डेड लेक्चर दिया था वो देखा नहीं था, तो अब देखूं या नहीं? अरे देख ले भाई, समझ आ जाएगा, बहुत कम समय के अंदर हो जाएगा, बहुत कम समय के अंदर हो जाएगा। उसमें यही सारी चीजें थोड़ा और ज्यादा डिटेल में पढ़ाए समझाएं और कुछ नहीं है, ठीक है। चलो उतने की जरूरत भी नहीं है, यहां बहुत बेसिक है, समझो। इतने से हमारा सवाल निकल जाएगा और jee mains में हमको <coughs> अपना सवाल निकालना है। तो समझो, देखो ए और बी ये जो दो इनपुट्स आ रहे हैं, मेरी बात ध्यान से सुनना, ए और बी जो दो इनपुट्स आ रहे हैं इनकी क्या क्या पॉसिबिलिटी है। मतलब पहली पॉसिबिलिटी कि आपने कोई इनपुट नहीं दिया, दूसरी पॉसिबिलिटी है ए पर इनपुट दिया बी पर नहीं दिया, तीसरी पॉसिबिलिटी क्या है ए पर नहीं दिया बी पर दिया, और चौथी पॉसिबिलिटी क्या है आपने दोनों पे इनपुट दिया। ये आपके पास टोटल चार पॉसिबिलिटीज है इनपुट देने की। मतलब आपने सर दोनों की इसको इनपुट नहीं दिया, फिर आपने एक को दिया दूसरे को नहीं दिया, फिर आपने दूसरे को दिया पहले को नहीं दिया, फिर आपने दोनों को दिया। ये आपके पास पॉसिबिलिटीज है, जितनी आपके पास पॉसिबिलिटीज है वो सारी क्रिएट कर लीजिए। दो टर्मिनल्स पर, दो टर्मिनल्स पर हमेशा आपके पास यही चार पॉसिबिलिटीज बनेंगी। अब इसके हिसाब से आउटपुट देखिए तो और गेट क्या करता है, और गेट क्या करता है सर, ये दोनों को ऐड कर देता है। Y इक्वल्स टू क्या करता है सर, ए प्लस बी कर देता है। तो जीरो प्लस जीरो क्या होगा, जीरो, वन प्लस जीरो वन, जीरो और वन वन, और वन और वन क्या हो गया, जीरो। अब ध्यान से सुनो, नॉट गेट क्या करता है, इसको जो भी इनपुट मिलेगा ये इसको पलट देगा। नॉट गेट क्या करता है, इसको जो भी इनपुट मिलेगा ये इसको पलट देगा। तो भैया जब जीरो मिला तो क्या दे देगा, वन, वन मिला तो क्या दे देगा, जीरो, वन मिला तो क्या दे देगा, जीरो, वन मिला तो क्या दे देगा, जीरो।
अरे बोलो समझ आया क्या? अगर तुमको ऐसा ऐसा आउटपुट मिलेगा वन जीरो जीरो तो इसको तुम क्या कहोगे? इसको तुम कहोगे नॉर गेट है। कौन सा गेट है भैया? कौन सा गेट है भैया? भैया नॉर गेट है। क्या बात है, क्या बात है। इसने क्या कर दिया? इसने ए प्लस बी को पलट दिया। जो भी ए प्लस बी आएगा उसको पलट देगा। ए प्लस बी को अगर पलट दिया तो मेरा गेट कौन सा हो गया? मेरा गेट नॉर गेट हो गया। इसके बाद अगला गेट कौन सा है? इसके बाद अगला गेट आपके पास नैंड गेट है। समझिएगा नैंड गेट क्या होता है, आराम से समझिएगा। यही पांच गेट अपने को पढ़ने हैं। जॉर गेट अपने सिलेबस में नहीं है, जो सिलेबस में नहीं है उसको हम नहीं पढ़ेंगे, बस उतना ही पढ़ेंगे जितना हमारे सिलेबस में है। अरे बात समझ आ रही है? अरे बात समझ आ रही है? चलो भैया आ जाओ। देखो तो नैंड गेट जो है ये क्या होता है? वैसे वैसे हम चाहें तो जॉर भी पढ़ सकते हैं, कोई खास बात नहीं है उसमें, बस पढ़ भी लेंगे। चलो सब पढ़ डालेंगे, कुछ नहीं छोड़ेंगे, ठीक है। इधर देखो नैंड गेट क्या है सर? ये कॉम्बिनेशन है, ये कॉम्बिनेशन है एंड प्लस नॉट का। किसका कॉम्बिनेशन है सर? ये कॉम्बिनेशन है एंड प्लस नॉट का। मतलब सर अगर मैं इसको ब्रेक करके देखूं तो ये मेरा एंड गेट है और इसके आगे कौन सा गेट लगा हुआ है सर? इसके आगे नॉट गेट लगा हुआ है। इसका ये प्रेजेंटेशन है, इसका ये प्रेजेंटेशन है। ये प्रेजेंटेशन क्या करता है? ये कहता है कि आपने ए इनपुट दिया, बी इनपुट दिया, तो यहां आपको एक्स मिला और ये क्या करेगा, यहां आपको वाई मिला, ये क्या करेगा, इस वाई को यहां पर एक्स बना देगा। जो भी इनपुट मिलेगा उसको जस्ट पलट देगा, इसको जस्ट पलट देगा। हाँ, nor plus and, nor plus and कुछ नहीं होता बेटा, एंड प्लस नॉट होता है। आनंद मित्र, आनंद मित्र, नॉर प्लस एंड नहीं होता है, नॉर प्लस एंड नहीं होता है, नैंड गेट होता है एंड प्लस नॉट, ठीक है। अच्छा, जॉर गेट के बारे में बता रहे हो क्या? जॉर गेट के बारे में बता रहे हो क्या? अरे छोड़ो अभी उधर, अभी इधर की बात करो, समझो। देखो and plus not gate, XOR gate बहुत अच्छा कॉम्बिनेशन होता है, बहुत अच्छा कॉम्बिनेशन होता है, दो तीन गेट्स का कॉम्बिनेशन होता है। अभी इधर पढ़ो, यहां देखो एंड प्लस नॉट, अगर इसकी बात करेंगे तो यहां पर ट्रूथ टेबल अगर हम बनाएं तो A B Y and X, ये हमारे पास पॉसिबिलिटीज है। देखो ये हमारे पास पॉसिबिलिटी है। ये क्या है भैया? ए और बी की क्या पॉसिबिलिटी है, मतलब कितना इनपुट हम दे सकते हैं। अगर इनपुट देने की बात करें तो देखो ए पे हम और बी पर दोनों पे जीरो, फिर ए पे वन, बी पे जीरो, फिर ए पे जीरो, बी पे वन, फिर दोनों पे वन वन का इनपुट। यही हमारे पास इनपुट की पॉसिबिलिटी है, इसके अलावा और कोई इनपुट की पॉसिबिलिटी नहीं है। वाई क्या करता है सर? एंड गेट सर इन दोनों को मल्टीप्लाई कर देता है। एंड गेट का अगर आप इलेक्ट्रिकल सिंबल याद करो तो दोनों में क्या होता था, दोनों पूरी ब्रांच में दो स्विच लगे होते थे और वो दोनों स्विच सीरीज में कनेक्टेड थे, तो अगर एक भी स्विच ओपन रहेगा तो हमको आउटपुट नहीं मिलता है। ये हमारे पास होता है एंड गेट। अच्छा, उसके साथ नॉट, तो ये क्या करेगा, पलट देगा। ये क्या करेगा, सारे इनपुट्स को पलट देगा। इनपुट जीरो है तो वन कर देगा, अरे क्लैरिटी है, वन है तो जीरो कर देगा। बोलो यहां तक बात समझ आ रही है क्या?
अरे बोलो यहां तक बात समझ आ रही है क्या? यस या नो में जवाब देंगे। क्या यहां तक कहानी क्रिस्टल क्लियर हो रही है? क्या यहां तक कहानी क्रिस्टल क्लियर हो रही है? ये हमारे पास हो गया नैंड गेट। ये नैंड गेट की ट्रुथ टेबल हो गई। आपको सबकी ट्रुथ टेबल याद रहनी चाहिए, याद रहेगी तभी आप आउटपुट बना पाएंगे, अदरवाइज नहीं बना पाएंगे। ठीक है, अभी मैं आपको समझा दूंगा, सिखा दूंगा। Lots of love sir for your hard work and dedication. Thank you so much, thank you so much dear Sankalp Bharat. चलो भाई, ये हमारे पास क्या रहा? ये हमारे पास रहा नैंड गेट। अब उसके बाद हमारे पास आखिरी फाइनल गेट आता है, इसका नाम है भैया जॉर गेट। ये किसका किसका कॉम्बिनेशन है? ये नॉट गेट, एंड गेट और और गेट का कॉम्बिनेशन है। किसका किसका sir? Not gate, and gate और और गेट का कॉम्बिनेशन है। इसको जॉर गेट बोला जाता है और ये जॉर गेट का सिंबल होता है। कितने इनपुट्स हैं अपने पास सर? दो इनपुट्स हैं अपने पास सर, दो इनपुट्स हैं। बहुत बढ़िया सर, वेरी गुड सर। तो हम क्या करेंगे सर, हम क्या करेंगे, पहले दोनों इनपुट ड्रॉ कर लेंगे, दोनों इनपुट बना लेंगे, उसके बाद आउटपुट्स की बात करेंगे। ये हमारे पास ए हो गया, ये हमारे पास बी हो गया। चलो भाई, ए और बी की क्या पॉसिबिलिटीज हैं देखो, ए और बी की क्या पॉसिबिलिटी है। अगर ए और बी की पॉसिबिलिटीज देखोगे, इनपुट की पॉसिबिलिटी की बात करोगे तो दोनों जीरो, एक वन, ये जीरो, ये जीरो, एक वन और दोनों वन। अरे ठीक है, दोनों स्विच समझो इसको, ठीक है। अब देखो, अब ध्यान से सुनना, अब ध्यान से सुनना, ये ए पर क्या हो रहा है? ए पर यहां पर एक टर्मिनल आ रहा है ए, और यहां पर क्या आ रहा है सर, यहां पर क्या आ रहा है सर, यहां पर बी बार आ रहा है। तो यहां पे हमको क्या मिल रहा है, ए बी बार, समझना ए बी बार। तो अगर मैं कहूं, अगर मैं कहूं मैं इसको एक्स बनाऊं, ध्यान से देखना, अगर मैं इसको एक्स बनाऊं तो ये क्या करता है, ये मल्टीप्लाई करने का काम करता है। ध्यान से सुनना, ये एक्स है, इसको मल्टीप्लाई करने का काम करता है, ये वाई है, ये इधर वाले को मल्टीप्लाई करेगा। ध्यान से सुनना मेरी बात, जॉर गेट है, बहुत अच्छे से समझना तभी मजा आएगा। समझो, यहां ए पर मैंने जीरो दिया, ए पर यहां क्या पहुंचा सर, जीरो। बी पर मैंने क्या दिया, जीरो। यहां क्या पहुंचा बोलो, यहां क्या पहुंचा, यहां बी पहुंचा कि बी बार पहुंचा, सोच के बताओ। अगर मैं यहां पर जीरो दे रहा हूं तो यहां क्या पहुंच रहा है सर, यहां पे वन पहुंच रहा है। सर ये क्या कर दे रहा है सर, पलट दे रहा है। सर ये क्या कर रहा है, पलट दे रहा है। यहां पर जीरो दिया, जीरो पहुंच गया, सीधा जीरो एज it is पहुंच गया। यहां पर मैंने जीरो दिया तो इसने क्या पहुंचाया यहां पे वन, और वन इंटू जीरो क्या हो गया सर, ये ए बी बार जो हमको दिख रहा है ये क्या मिलेगा, one into zero, zero into zero, zero into one क्या हो जाएगा सर, जीरो। बी बार का मतलब बी का उल्टा, बी का उल्टा। अरे बात समझ आ रही है, बी बार। अब सोचो, अब अगर मैंने ए पर वन दिया और बी पर जीरो दिया, ए पर वन दिया और बी पर जीरो दिया, तो यहां बी पर क्या आया सर, वन आया। और ये क्या कर रहा है, इसको और इसको मल्टीप्लाई करने का काम करता है। एंड गेट क्या करता है सर, मल्टीप्लाई करने का काम करता है। तो यहां भी वन है सर, यहां भी वन है, तो मल्टीप्लाई होके क्या मिलेगा सर, वन। ओह ओह, ओ, क्या बात है सर, आप मम्मी आपको thanks बोल रही है। अरे भैया उनको मेरी तरफ से बहुत सारा प्रणाम, सादर प्रणाम कहना, ठीक है। चलो भैया कह देना थोड़ा आशीर्वाद दें, हम भी थोड़ा और अच्छा फील कर सकें, ठीक है भाई। चलो आ जाओ, देखो अब उसके बाद ध्यान से सोचो, फिर ये अगर मैंने ए पर जीरो दिया यहां जीरो पहुंचा, बी पर हमने वन दिया तो भी यहां जीरो पहुंचा, तो मल्टीप्लाई करेगा तो क्या देगा सर, जीरो। फिर उसके बाद सर <coughs> ए पर वन दिया और बी पर जीरो, बी पर वन दिया, ए पर भी वन दिया है, बी पर भी वन दिया है, यहां ए पर तो वन मिला, बी पर जीरो मिल गया और रिजल्ट बन गया हमारे पास जीरो। अच्छा सर ये क्या कर रहा है, ये क्या कर रहा है सर, ए बार बी कर दे रहा है। ध्यान से समझना आप, ध्यान से समझना, मिटा रहा हूं अब, मिटा रहा हूं अब इस वाले का आउटपुट की बात कर रहा हूं, वाई की बात कर रहा हूं। तो ये क्या कर रहा है देखो, अगर मैंने ए पर जीरो दिया, पहले आउट पहले इनपुट की बात कर रहे हैं, ए पर अगर मैंने जीरो दिया तो यहां क्या पहुंचा सर वन, और यहां बी पर जीरो दिया तो यहां क्या पहुंचा सर जीरो, आउटपुट क्या मिला सर जीरो। अगर ए पर हमने ए पर हमने कितना दिया है सर वन, तो यहां क्या पहुंचा सर जीरो। अगर बी पर हमने दिया है जीरो तो यहां क्या पहुंचा सर जीरो, आउटपुट क्या मिला सर जीरो। अगर हमने ए को दिया है जीरो तो यहां क्या पहुंचा सर, यहां पहुंचा वन। सोचो अगर तुमने ए को दिया है जीरो तो ये क्या करेगा, जस्ट इसको पलट देगा, तो यहां क्या पहुंचाएगा सर, यहां वन। बी पर हमने किया दिया है सर वन, तो यहां क्या पहुंचा वन, तो ये क्या करेगा वन इंटू वन, अरे भैया वन। ए पर वन दिया है तो अब ये क्या पहुंचाएगा जीरो, बी पर वन दिया है क्या पहुंचाएगा जीरो, ये भी हो जाएगा आपके पास जीरो। अब ये देखो ये क्या करेगा, फाइनल आउटपुट क्या करेगा सर, और गेट है, ये दोनों को ऐड कर देगा, इन दोनों को ऐड कर देगा, zero plus zero zero, one plus zero one, zero plus one one, zero और जीरो जीरो। अरे समझ आया क्या, अरे समझ आया क्या, बोल यस या नो में जवाब देंगे। ये है हमारे पास जॉर गेट, ये हमारे पास जॉर गेट और जॉर गेट की ट्रुथ टेबल। तो चलो एक बार फिर से सारी ट्रुथ टेबल रिवाइज करते हैं, सारी ट्रुथ टेबल एक बार फिर से रिवाइज करते हैं। देखो सारी ट्रुथ टेबल एक बार फिर से रिवाइज करते हैं, फिर सवाल लगाते हैं। देखो और गेट क्या करता है सर, और गेट जोड़ने का काम करता है। और गेट क्या करता है, जोड़ने का काम करता है। जो भी आप इनपुट देंगे उसको जोड़ देगा, और गेट इनपुट को जोड़ देगा सर, ए प्लस बी कर देता है, सिंपल। इनपुट देने की क्या पॉसिबिलिटी, अगर आपके पास दो टर्मिनल है तो इनपुट देने की पॉसिबिलिटी याद रखिएगा, पैटर्न याद रखिएगा, zero zero one zero zero one one one. क्या याद रख लेंगे, क्या याद रख लेंगे, क्या याद रख लेंगे, बोल भाई क्या याद रख लेंगे, zero zero one zero zero one one one. ये इनपुट की पॉसिबिलिटी है भैया। अगर ये इनपुट की पॉसिबिलिटी है तो और गेट क्या करेगा, जो भी इनपुट दोगे उसको ऐड कर देगा। मतलब जीरो जीरो दोगे तो जीरो, वन जीरो दोगे तो वन, जीरो वन दोगे तो वन, वन वन दोगे तो वन, ऐड कर देगा। ठीक है भैया, ठीक है भैया। सर गुरुजी लॉजिक गेट्स पर सवाल कैसे आएंगे इस साल, बता रहा हूं बेटा, बता रहा हूं, सवाल बता रहा हूं। उसके बाद हमारे पास कौन सा गेट है, इसके बाद हमारे पास एंड गेट है। एंड गेट क्या करता है, एंड गेट मल्टीप्लाई कर देता है। हमारे पास ए और बी के क्या पॉसिबिलिटी है, जीरो जीरो, मेरे मुझे देखो, बोर्ड को मत देखो, मुझे देखो, ए इनपुट की हमारी क्या पॉसिबिलिटी है, zero zero one zero zero one और वन वन। एंड गेट क्या करेगा सर, मल्टीप्लाई कर देगा। <coughs> अरे भैया चार चैप्टर की समरी है यार, हालत खराब हो जाएगी चार चैप्टर की समरी देने में, समझ रहे हो, समझ रहे हो? चार चैप्टर का समरी देने में हालत खराब हो जाएगा एकदम से। हम अलग से इसका वो बना देंगे, ट्वेंटी मिनट शॉर्ट टाइप कुछ बना देंगे, अलग अलग चैप्टर्स का, अलग अलग चैप्टर्स का बना देंगे, ठीक है। स्टूडियो में ठंडी नहीं लगती भाई, यहाँ गर्मी लग रही है, एसी भी नहीं चल रहा है, दरवाजा भी बंद है और खूब सारी लाइटें जल रही हैं, समझ रहे हो? हाँ चलो भाई चलो आ जाओ। देखो एंड गेट क्या करता है सर, दोनों इनपुट्स को मल्टीप्लाई कर देता है। अच्छा मतलब ए इंटू बी कर देता है सर। ए और बी की क्या पॉसिबिलिटी है, zero zero one zero zero one one one, यही पॉसिबिलिटी है, ठीक है। माइंड मैप दे दूंगा मैं, चलो चिंता मत करो। इधर आ जाओ, इधर देखो। अच्छा नॉट गेट की क्या पॉसिबिलिटी है सर, नॉट पे एक इनपुट अपोजिट आउटपुट, अगर आपने जीरो दिया तो वन मिलेगा, वन दिया तो जीरो मिलेगा, हमको क्लियर है सर, बहुत बढ़िया। अब उसके बाद देखो, अब उसके बाद हमारे पास आता है नॉर गेट, ये कॉम्बिनेशन है और प्लस नॉट का, तो क्या होगा, और जो क्या करता है ऐड करता है, और ये क्या करता है उस एडिशन को पलट देता है, तो आउटपुट क्या मिल जाता है sir, one zero zero zero, zero zero पे क्या मिलेगा वन, वन जीरो पे क्या मिलेगा जीरो, जीरो वन पे क्या मिलेगा जीरो, वन वन पे क्या मिलेगा जीरो। अरे क्लियर है, अरे क्लियर है। ये आउटपुट किसका है सर, ये आउटपुट है नॉर गेट का। उसके बाद कौन सा गेट आता है, उसके बाद सर आता है नैंड गेट। नैंड गेट क्या करता है सर, ये एंड प्लस नॉट, ये क्या करता है सर, एंड प्लस नॉट. ये भैया मतलब आप जो मल्टीप्लाई करके जो आउटपुट बनाओगे उस आउटपुट को पलट देगा। तो ए इंटू बी किया, जीरो इंटू जीरो किया, जीरो मिला, पलट दिया वन, वन इंटू जीरो किया, जीरो, पलट दिया वन, जीरो इंटू वन किया, जीरो, पलट दिया वन, वन इंटू वन किया वन और पलट दिया जीरो। ये हमारे पास हो गया, ये हमारे पास हो गया नैंड गेट। जॉर गेट क्या करता है, जॉर गेट क्या करता है, जॉर गेट का याद रख लेना, जीरो जीरो पे जीरो मिलेगा, जॉर गेट रख लेना, जॉर गेट रख लेना, जीरो जीरो पे जीरो मिलेगा, वन वन पे जीरो मिलेगा, जीरो जीरो पे जीरो मिलेगा, वन वन पे जीरो मिलेगा, वन जीरो पे वन मिलेगा, जीरो वन पे वन मिलेगा। ये हमारे पास कौन सा गेट हो जाता है, ये हमारे पास भाई साहब, ये हमारे पास भाई साहब जॉर गेट हो जाता है। कंप्यूटर साइंस में डन है, बहुत बढ़िया, वेरी गुड। चलो भाई अब देखो सवाल कैसे पूछे जाएंगे jee mains में। सवाल पूछे जाएगा name the logic gate equivalent to the diagram attached. ये जो गिवन डायग्राम है इससे बताओ ये कौन सा लॉजिक गेट है, ये कौन सा लॉजिक गेट है, आपको बताना है ये कौन सा लॉजिक गेट है। अच्छा सर चलो सर देखो, देखो भैया, देखो भैया, हम कह रहे हैं कि हमारे पास ये ए बी है और आउटपुट हमारा बल्ब है वाई। हमारे पास ए बी की क्या पॉसिबिलिटी है, ध्यान से देखना, ए बी की क्या पॉसिबिलिटी है सर, ए बी की पॉसिबिलिटी है zero zero one zero zero one one one. समझना समझना, यहां पर क्या है कि अगर मैं दोनों स्विच को ओपन किया हूं तो यहां पांच वोल्ट है, यहां जीरो वोल्ट है, यहां से करंट ऐसे चलेगी और इधर जाएगी, अरे भाई साहब बल्ब मेरा ग्लो करेगा, मतलब जीरो जीरो पे मेरा आउटपुट आ रहा है, कितना आ रहा है सर, वन आ रहा है। अरे ठीक है, बहुत बढ़िया भैया, बहुत बढ़िया भैया। देखो उसके बाद क्या हो रहा है, अगर हम इस वाले स्विच को क्लोज कर देंगे ये शॉर्ट हो जाएगा, सीधे सारा करंट धरती मैया में चला जाएगा, बल्ब नहीं ग्लो करेगा। अगर हमने दोनों में से किसी एक को क्लोज कर दिया हमको आउटपुट नहीं मिलेगा, अगर हमने दोनों को क्लोज कर दिया तब भी हमको आउटपुट नहीं मिलेगा। बोलो ये कौन सा गेट है, बोलो ये कौन सा गेट है, बोलो ये कौन सा गेट है। देखिए कितने लोग आंसर कर पाते हैं। बोलो ये कौन सा गेट है, बोलो ये कौन सा गेट है। सोच समझ के आंसर करना है। ये किसका आउटपुट है? जीरो जीरो पे वन, जीरो जीरो पे वन, वन जीरो पे जीरो, जीरो वन पे वन, वन वन पे जीरो, वन पे जीरो, वन वन पे जीरो। अरे समझ आ रही है ये फीलिंग आई इसकी? अगर तुम किसी भी सर्किट को क्लोज कर दोगे, मेरी बात ध्यान से सुनना, अगर तुम किसी भी सर्किट को क्लोज कर दोगे तो ये क्या होगा? अगर तुम किसी भी सर्किट को क्लोज कर दोगे तो क्या होगा भैया? यहां से देखो ये शॉर्ट हो जाएगा तो इधर करंट चला जाएगा, ये शॉर्ट हो जाएगा तो इधर से करंट चला जाएगा, दोनों को क्लोज कर दोगे तब भी इधर ही करंट रह जाएगा, इसमें तो कोई करंट जाएगा नहीं। मतलब ये बल्ब एक ही सिचुएशन में ग्लो करेगा जब दोनों सर्किट ओपन होंगे, जब दोनों कीज ओपन होंगी। अरे बोलो, अरे बोलो, ऐसा आउटपुट तुमको कौन से गेट में देखने को मिला है? ऐसा आउटपुट तुमको कौन से गेट में मिला है? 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 सर आंसर है अपने पास नॉर गेट। ये क्या करता है? और गेट को पलट देता है। जीरो जीरो पे और गेट में क्या मिलता है? जीरो मिलता है। वन जीरो पे क्या मिलता है? वन मिलता है। जीरो वन पे क्या मिलता है? वन। और वन वन पे क्या मिलता है? वन। अब अगर नॉट गेट लगा दोगे तो वो जीरो को क्या कर देगा? वन, और बचे हुए तीनों वन को क्या बना देता है? जीरो। तो ये हमारे पास कौन सा गेट हो जाता है सर? ये हमारे पास नॉर गेट हो जाता है। ठीक है भैया, चलिए बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, very good, very good sir, बहुत अच्छा, बहुत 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 बढ़िया, बहुत बढ़िया। अब ये सवाल देखिए, ये सवाल देखिए सर, ये आपके पास क्वेश्चन है, आपसे सवाल पूछा जा रहा है, four logic circuit shown the output wave form at Y is, the output wave form at Y is. देखो भैया ये कौन सा गेट है, ये कौन सा गेट है सर? ये एंड है, इसके आगे नॉट लगा हुआ है, तो ये कौन सा गेट है सर? नैंड गेट है। नैंड गेट क्या करता है? जो भी इनपुट आएगा उसको मल्टीप्लाई करेगा और उसके बाद पलट देगा। नैंड गेट ये काम करता है, नैंड गेट ये काम करता है। तो समझो आपको क्या करना है, बिना ट्रुथ टेबल बनाए आप इसका आंसर नहीं करोगे, हमेशा ट्रुथ टेबल बनाओ। देखो ए, देखो भैया ए बी, चलो भाई देखो ए बी, यहां पे ऐसे हम फाइनल आउटपुट्स बना लेंगे जितने भी बनेंगे। ऐसे डायग्राम खींच लिया है। पहले ए बी की पॉसिबिलिटी लिख लो, देखो ए बी की पॉसिबिलिटी लिखो। ए बी की पॉसिबिलिटी क्या क्या होगी सर? ए बी की पॉसिबिलिटी की बात करेंगे सर, दोनों जगह जीरो, देखो दोनों जगह क्या है जीरो, फिर ए पे क्या है जीरो, बी पे क्या है वन, इसी के हिसाब से चल रहा है। फिर यहां देखो वन और यहां पर कितना है जीरो, फिर यहां कितना है सर वन, यहां भी कितना है सर वन। देखो ये जो वेव बन रहा है, देखो जब कोई वेव नहीं बन रहा मतलब इनपुट जीरो है, कोई वेव बन रहा है इनपुट जीरो है, कोई वेव नहीं बन रहा इनपुट जीरो है। अरे कोई वेव बना, हाँ सर ऊपर बना, ये ऊपर चला गया, तो इनपुट अपने पास कितना है वन है। देखो फिर उसके बाद क्या हुआ, ए नॉट कितना हो गया सर, ए अपने पास कितना हो गया वन हो गया। देखो ए अपने पास वन हो गया, बी कितना हो गया जीरो हो गया, फिर उसके बाद ये भी वन हो गया और ये भी वन हो गया। ये हमारे पास इनपुट हो गया इस ग्राफ के हिसाब से। अब हमको आउटपुट बनाना है, अब इस ग्राफ के हिसाब से हमको आउटपुट बनाना है। कौन सा आउटपुट निकल के आएगा समझो, ट्रुथ टेबल बनाओ, ट्रुथ टेबल बनाओ। हम कह रहे हैं यहां पर जो हमको आउटपुट मिल रहा है ना, इस आउटपुट का हम नाम दे दे रहे हैं पी, इस आउटपुट का नाम दे दे रहे हैं क्यू। क्या कर रहा है ये नैंड गेट सोचो, ये क्या कर रहा है, जो भी इनपुट आ रहा है उसको दो पार्ट में दे दे रहा है। मतलब ए अगर आपने जीरो दिया तो यहां भी जीरो गया, यहां भी जीरो गया, ये क्या करेगा, जीरो इंटू जीरो जीरो, उसके आगे कौन सा गेट लगा हुआ है सर, नॉट, वो क्या करेगा, वो क्या करेगा सर, पलटी करा देगा, पलटी करा देगा तो हमारे पास जो पी मिलेगा वो कितना मिलेगा, वन मिलेगा। पी क्या मिलेगा, वन मिलेगा। अच्छा सर, अच्छा सर। फिर आपने ए को जीरो दिया, देखो यहां भी जीरो गया, यहां भी जीरो गया, जीरो इंटू जीरो इसने मल्टीप्लाई किया जीरो हुआ, और इसने पलटी करा दिया सर वन। फिर आपने क्या किया, वन दिया सर, यहां वन दिया, यहां वन दिया, अरे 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 हाँ हाँ ठीक है, ए पर फिर आपने यहां वन दिया, यहां वन दिया, अगर आपने दोनों जगह वन दिया सोचो तो ये क्या करेगा, ये क्या करेगा सर, ये मल्टीप्लाई कर देगा, वन दिया वन दिया, दोनों जगह मल्टीप्लाई कर देगा, और ये क्या करेगा, उसको पलट देगा, तो वन इंटू वन वन और पलटी करा देगा तो जीरो, समझो। फिर आपने ए पर वन दिया तो वन पे क्या मिलेगा सर, जीरो मिलेगा, ओ सर। फिर उसके बाद बी पर आ जाओ, बी पर जब आपने जीरो दिया है, यहां भी जीरो यहां भी जीरो, तो आउटपुट क्या आया, जीरो, उसके आगे एक गुला लगा, ये पलट देगा सर वन हो जाएगा। फिर आपने ए पर बी पर वन दिया तो यहां भी वन गया, यहां भी वन गया है, तो वन इंटू वन क्या होता है सर, वन, ये पलटी करवा देगा तो क्या हो जाएगा सर, जीरो। फिर आपने बी पर जीरो दिया है, यहां जीरो दिया है, यहां जीरो दिया है, देख लीजिए यही जो बना लिया इसी चार्ट के हिसाब से चलना है। जब आपने जीरो दिया है तो ये क्या करेगा, जीरो इंटू जीरो जीरो, और उसके आगे लगा है नॉट, ये वन कर देगा। जब आप वन दोगे तो ये क्या कर देगा सर, जीरो कर देगा। ये हमारे पास हो गया पी क्यू, ये हमारे पास क्या बन गया, ये हमारे पास पी क्यू बन गया। अब ये पी क्यू फिर से किसमें जा रहा है, फिर से किसमें जा रहा है सर, एंड प्लस नॉट में जा रहा है। एंड क्या करेगा सर, दोनों को मल्टीप्लाई कर देगा, तो वन इंटू वन, पी और क्यू, इसको क्या मिल रहा है, पी और Q sir, one into one sir क्या होता है, वन, आगे क्या लगा है सर, नॉट, ये क्या करेगा, पलट देगा, तो वाई क्या करेगा सर, वन इंटू वन, आगे नॉट लगा है जीरो कर देगा। फिर उसके बाद वन इंटू जीरो क्या हुआ, जीरो, आगे लगा है नॉट, ये क्या कर देगा सर, पलट देगा सर वन। अरे क्लियर है, अच्छा सर, बहुत बढ़िया सर। उसके बाद देखो जब तुमने इसको क्या दिया, जीरो और वन, तो जीरो इंटू वन कितना हो गया सर, जीरो हो गया। जीरो इंटू वन कितना हो गया सर, जीरो हो गया। ये क्या कर देगा सर, पलट देगा सर वन। उसके बाद देखो तो, उसके बाद देखो तो जब तुमने दोनों जगह जीरो दिया तो यहां पे क्या मिला, देखो पी और क्यू दोनों पे जीरो आया तो यहां क्या मिला, ये तुम्हारे पास पी था, जीरो मिला, जीरो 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 हो गया, और ये क्या कर देगा, इसको पलट देगा, तो यहां पे क्या दे देगा, यहां पर क्या दे देगा सर, वन। अब बताओ इसमें से कौन सा ऐसा ग्राफ है जिसमें, जिसमें पहली बार जीरो मिल रहा है और उसके बाद सब जगह वन मिल रहा है, जिसमें एक जगह जीरो मिल रहा है फिर सारी जगह वन मिल रहा है, बताओ कौन सा ग्राफ है, जल्दी बोलो, जल्दी बोलो, जल्दी बोलो कौन सा ग्राफ है भाई, फटाक से आंसर करेंगे। हाँ भैया बहुत सारे लोगों ने आंसर बता दिया है सर, इसका आंसर डी होगा। क्या बात है, क्या बात है, क्या बात है मेरे मित्रों, क्या बात है मेरे मिट्टी के शेरों। चलो भाई आ जाओ, अब उसके बाद 202 पे आते हैं। स्लाइड नंबर 202, स्लाइड नंबर 202 क्या कह रही है? स्लाइड नंबर 202 कह रही है the logic performed by the circuit shown in figure is equivalent to, shown in figure is equivalent to, ये किसके बराबर है, ये किसके बराबर है? तो अपन क्या करेंगे सर, ट्रूथ टेबल बनाएंगे। सर यहां लिखेंगे ए, यहां लिखेंगे बी। अरे क्लैरिटी है, ट्रूथ टेबल बनाओगे उसी के हिसाब से आंसर मिल जाएगा। देखो यहां पर तुम लिख लो एक्स, यहां पर लिख लो, या यहां पर लिख लो तुम पी। देखो यहां पे लिख लो पी, यहां पे लिख लो क्यू और यहां पर लिख लो वाई। चलो भैया, चलो भैया, देखो अपने पास यहां पी हो गया, यहां क्यू हो गया, यहां वाई हो गया। ये कौन सा गेट है सर? ये और प्लस not है, और प्लस not है। ये भी कौन सा है सर? ये भी और प्लस not है। अरे समझ आ रहा है, अरे समझ आ रहा है, हाँ सर समझ आ रहा है। सर हम क्या करें, ए बी के क्या पॉसिबल इनपुट्स हो सकते हैं पहले वो बना लें, उसके हिसाब से अपनी कहानी चला लेते हैं। तो ए और बी के देखो zero zero one zero zero one one one, ये हमारे पॉसिबल इनपुट्स हैं, ये हमारे पास पॉसिबल इनपुट्स हैं। सर दो बार एक ही जगह है तो सीधा हटा देना, उन्हें वही बात हो जाएगी। हाँ हाँ, नहीं वही बात नहीं होगी, थोड़ा ध्यान से सुनो। दो बार एक ही जगह हटाना नहीं है, लिखना है, लिखना है तभी फाइनल आउटपुट बना पाओगे। हटा दोगे तो गेम गड़बड़ हो जाएगा, हटा दोगे तो गेम गड़बड़ हो जाएगा। वाई ये रहा, पी और क्यू ये है, वाई ये है। अब समझो, और गेट पर आप यहां भी ए दे रहे हो, यहां भी ए दे रहे हो, इसका क्या मतलब है? ऐसे दो बार बनने का मतलब है कि दोनों जगह आप ए दे रहे हो, क्योंकि और गेट है तो दो इनपुट चाहिए ही चाहिए, समझ रहे हो? तो जब आप यहां, अब जैसे जीरो देने का क्या मतलब है कि इसको भी जीरो दे रहे हो, इसको भी जीरो दे रहे हो, तो ये जीरो प्लस जीरो क्या करेगा सर? और है, ऐड करेगा सर, जीरो करेगा, ठीक है। हाँ बहुत बढ़िया अमित, चलो भाई बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, वेरी गुड। आ जाओ बच्चों, आ जाओ, देखो पढ़ाई करते हैं भाई। ये अपने पास यहां जीरो दिया, यहां जीरो दिया, ए का जीरो होने का मतलब है कि यहां भी जीरो, यहां भी जीरो, दोनों जगह जीरो। और क्या करेगा? ऐड करेगा, जीरो प्लस जीरो जीरो। और नॉट क्या करेगा, जो आगे गोला बना हुआ है इसको पलट देगा, तो पी पे हमको क्या मिलेगा? वन। अब देखो, अब हमने देखो यहां पर क्या दिया, वन, ए पर क्या दिया सर, वन, मतलब यहां भी वन और यहां भी वन। बी को मत देखना, बी नीचे वाले का है। ए को हमने वन दिया तो यहां भी वन और यहां भी वन, वन प्लस वन कितना हुआ सर, वन। आउटपुट ने क्या किया सर, पलट के कर दिया जीरो। फिर जब हमने यहां पर जीरो दिया तो इसने क्या किया, जीरो और पलट दिया वन, और वन दिया तो क्या कर दिया, जीरो। अब सोचो, अब बी का सोचो, बी पे जब आपने जीरो दिया तो इसने क्या किया, जीरो प्लस जीरो, दोनों को बी ही मिला, इसको भी बी मिला, इसको भी मिला, मतलब यहां भी जीरो यहां भी जीरो, इसने क्या किया सर, जीरो और उसको पलट दिया सर वन। अच्छा सर, अच्छा सर, फिर दोनों जगह जब हमने, दोनों जगह जब हमने क्या दिया सर, दोनों जगह जीरो दिया, तो यहां भी जीरो यहां भी जीरो, आउटपुट जीरो, और नॉट ने पलट के क्या कर दिया, वन। फिर जब हमने वन दिया तो क्या बना दिया इसने, जीरो। फिर जब हमने जीरो दिया, जब हमने वन दिया तो फिर से इसने क्या बना दिया, जीरो।
क्या बना दिया? जीरो। अब देखो क्या बना, पॉसिबिलिटी देखो, पॉसिबिलिटी देखो पी और क्यू की, one one zero one one zero zero zero, यही चार पॉसिबिलिटी हो सकती है। अगर आप कुछ भी एलिमिनेट कर दिए, अपना दिमाग लगा दिए तो आंसर गलत हो जाएगा। अब वाई पे आ जाओ, वाई क्या है? वाई भी और प्लस नॉट है, ये भी क्या कर रहा है, इन दोनों को ऐड करके पलट दे रहा है। तो वन प्लस वन को ऐड किया और पलट दिया तो क्या बना दिया? जीरो। जीरो प्लस वन को ऐड किया तो क्या मिला? वन, और पलट दिया तो क्या बना दिया? जीरो। वन प्लस जीरो को ऐड किया, वन प्लस जीरो को ऐड किया, क्या बना सर? वन प्लस जीरो को ऐड किया सर, ये अपने पास हो गया वन प्लस जीरो वन हो गया, पलट दिया जीरो। जीरो जीरो क्या हो गया? जीरो जीरो क्या हो गया सर? जीरो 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 अपने पास क्या हो गया सर? जीरो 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 हो गया, और इसने पलट दिया तो क्या हो गया? वन। अब देखो इसको इससे मिलाओ, कौन सा गेट है? Zero into zero zero, one into zero zero, zero into one zero, one into one one. कौन सा गेट है? कौन सा गेट है सर? साइन सब एक जैसे लग रहे हैं। नहीं बेटा, साइन एक जैसे नहीं है। जब ऐसा सिंबल होगा तो ये एंड गेट होगा, जब ऐसा सिंबल होगा तो ये और गेट होगा। एक जैसे नहीं अरे गधेड़े, दोनों सब अलग अलग हैं। तो अपने पास आंसर कौन सा हो जाएगा sir? And gate will be the right answer. And gate अपने पास हमारा सही आंसर हो जाएगा। अब इसके बाद, अब इसके बाद इसमें मैं तीन चार क्वेश्चन छोड़ रहा हूं प्रैक्टिस के लिए, इसमें तीन चार क्वेश्चन मैं छोड़ रहा हूं प्रैक्टिस के लिए। ये क्वेश्चंस लगाना और लगाकर इनका आंसर मुझे टेलीग्राम पे बताना, ठीक है बच्चों। ऐसे ही ट्रुथ टेबल बनाना है, ट्रुथ टेबल बना के आइडेंटिफाई करना है, आइडेंटिफाई करके क्वेश्चंस लगाने हैं, सॉल्व करना है और सॉल्व करके खुश हो जाना है और खुश होकर कहना है भारत माता की जय। ठीक है भैया, अरे ठीक है भैया, बोलो बात समझ आ रही है। यहां हमारा पूरा खत्म होता है, पूरा खत्म होता है MODERN PHYSICS, जिसमें हमने लॉजिक गेट्स तक सब कुछ पढ़ डाला, पूरा सेमीकंडक्टर्स कवर कर डाला। ठीक है बच्चों, ठीक है बच्चों, चलो बहुत अच्छा लगा, तुम लोग लास्ट तक टिके रहे, मन लगाकर पढ़ते रहे, सवाल लगाते रहो, क्वेश्चंस पढ़ते रहो, खूब सारी प्रैक्टिस करते रहो, तभी जाकर, तभी जाकर जीवन में, तभी जाकर जीवन में कुछ सफलता मिलेगी। ठीक है बेटा, अब ये आखिरी मोमेंट है, एकदम बस केवल ऐसे आंख के सामने ऐसे पट्टी लगाओ जैसे घोड़े को लगी होती है, और धमाधम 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 बस भागते चले जाओ। जितना दूर भाग कर जाओगे सफलता के उतने करीब पहुंच कर जाओगे। किसी से ना दोस्ती ना किसी से यारी, ना काहू से दोस्ती ना काहू से बैर। ठीक है, इस समय ऐसी स्थिति होनी चाहिए कि हाँ भैया हमारे लिए सब अच्छे हैं, हमारे लिए सब बुरे हैं, बस हमारे लिए एक चीज काम की है, वो है हमारी पढ़ाई, उसको हम ईमानदारी से पढ़ेंगे और सिलेक्शन तक जाएंगे। ठीक है, अरे ठीक है भाई, चलो यार हटाओ अब लिस्ट विस्ट का क्या नाम ले, जो टिका है, जो टिका है वो दिख ही रहा है भैया। बहुत सारे लोग, हाँ अमित लूनिया ने प्रॉमिस किया था टिके हैं, आशीष टिके हैं, कृष्णा टिके हैं, बहुत बढ़िया, very good sir, very good, चलो भाई बहुत बढ़िया। अब मिलते हैं आपसे अगली क्लास में। सुनो, परसों मुझे फिर सब लोग, मतलब सैटरडे को मुझे सब लोग फिर चाहिए, सैटरडे को मुझे सब लोग, आप में से सब के सब मुझे फिर से चाहिए। किस लिए? क्योंकि सैटरडे को भैया हम स्टार्ट करेंगे electromagnetic induction and alternating current.
ठीक है, अपनी प्रेजेंस मार्क करेंगे इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन और ऑल्टरनेटिंग करंट में, यस या नो? जल्दी बोलो, जल्दी बोलो, जल्दी बोलो भैया, मजा आ गया? यस सर, चलो ईएमआई और एसी में और ज्यादा मजा आएगा। आनंद मित्र बहुत बढ़िया बेटा, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। सब सर आप सबके कमेंट पढ़ने वाले रहे, पढ़ने वाले थे। अच्छा मैं भी, बाय सर, बाय भैया, बाय भैया, चलो भैया, सी यू, गुड नाइट, शुभ रात्रि। मन लगा के ईमानदारी से पढ़ते रहो, खुश रहो, आबाद रहो, यहां रहो चाहे इलाहाबाद रहो, ठीक है बच्चों। चलो बच्चों मिलते हैं अब आपसे सैटरडे को electromagnetic induction and alternating current के फाड़ू से सेशन में लगाएंगे खूब सारे क्वेश्चंस और करेंगे हम लोग खूब सारा enjoy. Bye, good night. Now I am going to off the stream.